हाई एवरिवन लेट्स क्रैक UPSC CSE हिंदी में आप सभी का भरपूर स्वागत है आज इस सुभा में आप लोग पूरी कम्प्लीट मेराथन क्लास को देखिएगा और मैं दावा करता हूँ कि इस क्लास को करने के बाद आप दस में से साथ सवाल आट सवाल केवल इस क्लास से ही कर लेंगे बाकी conceptual class जरूरी है, वैधानिक चेतावनी, मेराथन class revision के परपस से है, इसका मुख्य उद्देश concept clearing नहीं है, इसके माध्यम से विध्यारती को ये मदद उपलब्द कराना है, कि आप अपने विशय को कम से कम समय में कैसे दोहराएंगे, इस class को 2-3 बार देखिएगा, आपका बहुत अच्छा revision हो जाएगा, और इसके माध्यम से आप कोई भी exam हो, कोई भी, कोई भी exam, मैं दावा कर रहा हूँ, दावा, और आप खुद comments करने आएंगे, इसरा आपने बिल्कुल जो कहा था, हो सही था, बस दो मिनिट की बातचीत, अनेकेडमी क्या है, तो यह एक online educational platform है, जहां आप जब अपनी तयारी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, सब्सक्रिप्शन जैसे नेट्फिक्स का होता है, कि आपने एक महिने के लिए ले लिया, तो आपको एक महिने के लिए Netflix की सारी movies देखने को मिलती है, तो वैसे ही अगर आपने किसी particular course का सब्सक्रिप्शन लिया, तो जितने time के लिए आप सब्सक्रिप्शन लेंगे, उतने time के लिए उस course के सारे teacher की class मिलेगी, भले आप refer code म बाकी platform से better है, आपको अपनी मर्जी का teacher मिलता है, unlimited access मिलते हैं, और आप पर teacher थोपे नहीं जाएंगे, बलके आपको चुनने का मौका दिया जाएगा, एक ही सब्सक्रिप्शन में, prelims, mains, interview, यहां तक की test series से लेकर current of year, सब कुछ एक ही सब्सक्रिप्शन में, सबसे ज्यादा result पिछले दो वर्डशो में सबसे अद्बुत result जो आप screen पर देख सकते हैं, 2020 में एक सो सतर से ज्यादा टॉपर, और 197 में, 2021 में शमा चाहूंगा मैं, 197 से ज्यादा टॉपर, जिसमें आप All India Rank 3, All India Rank 4, All India Rank 5 देख सकते हैं, इस समय सबसे बड़ी जो खबर है, कि MKLive refer code आपको 10% discount हो देगा, लेकिन offline library और offline test की facility, iconic subscription में आपको दी जा रही है, सभी plus के benefit के अलावा आपको इसमें mentorship भी मिलती है, मतलब आपको एक guidance मिलता है, और अगर आपका refer code आपके live है, तो आपको हर महीने दो video call मेरी तरफ से रहेंगे, जिसमें आपको discord पर बताया जाएगा, कि इस Sunday मैं आपके doubt लूगा, बाकी plus में fees थोड़ी सी कम होती है, इसमें आपको सारी चीज़े मिलती है, लेकिन mentorship नहीं मिलती, बाकी आपको सब classes, C-set सब मिलेगा, और यदि किसी विद्यारती को कुछ ही course करने है, जिसे GS में मान लो, उसे केवल economics करना है, जोग्राफी करना है, पॉलिटी करना है, C-set करना है, current affair करना है, तो module wise, इस store पर आप minimum price में, minimum price में, subscription राप्त कर सकते हैं, इसमें live और recorded classes मिलती है आप लोगों को, तो एक नया आपके पास option आ चुका है, विश्टोर, जिसमें आप module codes भी खरीच सकते, MK live refer code, आप जब भी अनेकेडमी पर किसी भी प्रकार का subscription लेना चाह रहें, तो use कर सकते हैं, हमारा refer code, और doubt clearing session, mock test, इसमें कई सारे benefit, MK live refer code के साथ जुड़े हैं, तो जब भी आप अनेकेडमी पर कुछ भी purchase करते हैं, तो 10% discount के लिए और best offer के लिए MK live refer code यूज़ करते चलिए, तो अब आप सभी लोगों को best stop luck, कठिन परिक्षा हैं, लेकिन पूरा course, पूरा class complete करना, मैं guaranteed बैटाओ, इससे best कुछ नहीं हो सकता, PDF इसका नीचे जोड़ दिया गया है, तो PDF का attention मत लेना, class की नीचे ही linked है, तो सभी को best stop luck, तो शुरुवात करते हैं, एक पूरी उड़ जाओ के साथ, और एक नए सफर में, पूरा प्रयास करेंगे, की quality में, चिथड़े उड़ जाए, ठीक है, बाकी जहां पर भी कोई silly mistake लगे, मुझे बताते चलेंगे आप लोग, ठीक है, यह हमारा पूरा का पूरा target है, cover करना, सबसे पहले हम शुरुवात करेंगे, key terms, कुछ शब्दावली, शब्दावली इसलिए पढ़ाना ज़रूरी है, क्योंकि कई बार पूरी कहानी हो जाने के बावजूद भी, students को कुछ basic बाते नहीं पता चलती, जैसे UPSC इसमें इतने simple और ले सवाल पूछ लेती हैं, कि लोगतंत्र में और गनतंत्र में क्या आंतर होता है, और हम लोग इतना कुछ पढ़ लिये होते हैं, कि आप हमें basic structure बता हो, हम बता देंगे क्या है, लेकिन ये छोटा सा सवाल तकलीव दायक हो जाता है, तो कुछ हमने NCRT की मदद लियें, ताकि terminology को better किया आजा सके, फिर हम देखेंगे इसमें भारतिय सविधान का historical background, historical background का main मकसद रहेगा 1773 से 1947 तक की journey, फिर भारतिय सविधान का निर्मान, 1946 से सविधान निर्मान शुरू हो गया था, और वो लगभग 1956 जनवरी तक चला, 26 नॉंबर 1949 में खतम हो गया था वैसे, लेकिन हम 26 जनवरी 1950 तक की वो तीन वडशों की कहानी भी देखेंगे, फिर भारतिय सविधान का निर्मान, उसकी सभा, कार्य फ्रनाली, फिर हमारे सविधान के निर्मान के बाद उसमें ऐसी कोन सी बाते हैं, जो से आज यूनिक बनाती है पूरी दुनिया में, फिर भारतिय सविधान में कहा कहा से क्या क्या चीजे लाई गई, बड़ा important PT का आर्टिकल एक से लेकर आर्टिकल चार से जुड़े वे वरतमान के मुद्धे भी हम देखते चलेंगे, फिर आर्टिकल पात से लेकर आर्टिकल ग्यारा जिसमें हम बात करेंगे सिटीजन शिप के बारे में, और आर्टिकल बारा से लेकर आर्टिकल पैटीस जिसमें हम बा संशोधन आर्टिकल 368 को कवर करेंगे और फिर 352 से 360 में जो भी वर्णन किया गया है 352, 356 और 360 फिर संसदी और अध्याशात्मक शाशन प्रनाली का अंतर, भारत की संगिय व्यवस्ता, केंद्र और राज्य के संबन, संग और राज्य की कार्यपाली का, संग और राज्य की विधाई का, मतलब executive, legislative और फिर judiciary, उसके बाद हम बातचित करेंगे इसमें local bodies, क्योंकि पंचायत भले ही बहुत चोटा topic है, लेकिन hot topic है, ऐसा शायद ही कोई words हो, जिसमें आपको इसके सवाल न मिले, तो पंचायत भले ही चोटा topic है, लेकिन important है, तो उसे cover करना पड़ेगा और फिर हम आएंगे constitutional और non-constitutional bodies, या जिसको हम कहेंगे कि सवेधानिक और सावधिक इकाया, और फिर सवेधान में कुछ ऐसे important प्रावधान, जिसमें हम बातचित कर सकते हैं, जिसने हमारे सवेधान को एक नया dimension देने की कोशिश की, मिसलेनियस में हम चाह रहे हैं कि कुछ Supreme Court के important decision ले लेंगे, क्योंकि उस पर भी कई बार objective सवाल आते हैं, Supreme Court के decision के बाद मिसलेनियस में article की एक स्रिंखला ले लेंगे, जिसमें एक संग्शिप्त revision देखेंगे, article के according हमारे देश के सवेधान का, तो ये पूरी प्रक्रिया आ तो आए सबसे पहली शुरुआत करने जा रहे हम लोग, Terminology, बीजविच में मैंने कुछ question जोड़े हैं इसमें, पतला हमारी team पूरे रात भर जहां जहां से CDS, NDA, CAP, UPSC, जहां जहां से भी सवाल मिले हैं, वो सवाल भी हमने इसमें बीजविच में डाले हैं, ताकि थोड आसा revision के साथ साथ मसालेधार सवाल मिलते रहें, तो interest भी बना रहता है और चीज़े ऐसा लगती है कि up to date हम चल रहे हैं, तो शुरुआत कर रहे हैं सबसे पहले Terminology में, और सबसे पहला Termin है, जो है समविधान, देखो यहां पर शब्द पर गौर करेंगे विधान, उसके आगे शब्द जोड दिया गया है स, यह जो शब्द होता है यह boundary को तय करता है, तो जब भी कोई विधान लिखित रूप में प्रस्तूत होता है, या कोई कानून लिखित रूप में प्रस्तूत होता है, तो उसको साधारन रूप से हम कह देते हैं सविधान, लेकिन अगर इसको हम officially definition कहें तो किसी भी देश का primary law, किसी भी देश का प्रात्मिक कानून, प्रात्मिक word उन जगह यूज किया जाता है, जिससे फिर बहुत सारी चीजे और बनती होगी, जैसे कि इस दुनिया का primary source प्रुत्वी के लिए सुर्य है, उसके बाद भली कई source बनेंगे, तो जह पर भी primary word यूज किया जाएगा, मतलब उससे बाकी चीजे developed होगी, तो सविधान दुनिया देश का प्रात्मिक कानून होता है, और सारे कानून उस सविधान के दाइरे को पार करने की कभी कोशिश नहीं कर सकते, जिन जगहों पर सविधान के अनुसार चीजे चलती हैं, उ जगहों पर सविधानिक सरकार शब्द उपियोग किया जाता है, तो सविधान primary law है, जिसके basis पर देश के बाकी सभी law बनाए जाते हैं, देश की शाषन विवस्ता को सुचारू संचालन है तो निर्मित नियमों का समू, और ये देश का primary law कहलाता है, ये NCRT में बहुत बढ जिया से बाते उन्होंने दी है, जिन देशों में सविधाने वे सभी लोकतांत्रिक शाषन हो या जरूरी नहीं है, क्योंकि सविधान हो जाने से लोकतंत्र आ जायेगा, गैरेंटेड नहीं है, UPSC ने पूछा एक बार कि लोकतंत्र में निम्न में से कोन अनिवार्यत होग तो सविधान होना मतलब लोकतंत्र होना नहीं होता, क्योंकि सविधान तो चाइना ने भी बनाया है, सविधान तो उत्तर कोरिया का भी होगा, पर उसके बलबूती हम यह नहीं दावा कर सकते कि लोकतंत्र आ गया, लोकतंत्र में बहुत सी शर्ते और भी होती है, लेकिन में लोकतांत्रिक शाषने वहाँ सविधान का होना जरूरी है तो शब्द परदरा गोर करेंगे पॉइंट नोट किया जा सकता है सविधान हो तो लोकतंत्र होगा जरूरी नहीं है लेकिन लोकतंत्र हो तो सविधान होगा ये तो जरूरी होगा अब भले ही लिखित हो या अल लिखित हो जैसे हम बृतेन के बारे में कहते हैं साधारन सी बात बृतेन में भी सविधान है लिखित है बस एक अंतर है कि उन्होंने हमारे जैसे एक बार बैठ कर प्रॉपर तरीके से उसका अरेजमेंट नहीं किया है वो बिखरी वी अवस्ता में 1688 की क्रांती के बाद से च चलता चला जा रहा है तो हम कहेंगे कि लोकतंत्र होने का मतलब सविधान हो जरूरी है लेकिन सविधान हो तो लोकतंत्र होगा ये जरूरी नहीं है बृतेन के खिलाप आजादी की लडाई के बाद अमेरिकी लोगों ने अपने ले सविधान निर्मान किया पहला देश जि के कारण यहां लिखित सविधान की परंपराएं शुरू होती है फ्रांसीसी क्रांती के बाद फ्रांसीसी लोगों ने भी एक सविधान लिखा लेकिन फ्रांसीसी क्रांती 1789 में हुई है क्रांतिया एक बार रिपीट कर दे हम फिर से 1688 इंगलेंड की क्रांती गोरव मै क्रांती, 1770, 4 से 70, शुरुवात होती है, मेंली 76 वर्ड याद रखेंगे, अमेरिकन रिवोलूशन, 1789, प्रेंच रिवोलूशन, 1917, रशियन रिवोलूशन, 1949, चाइनीज रिवोलूशन, चीनी क्रांती, इसके बाद ये चलन हो कया कि हर लोकतांत्रिक शाषन व्यवस्ता में एक रिटन, कॉंस्टिटूशन शुरू हो गया, देखो, सविधान में NCRT कहती है कि चार बाते होती है, देखो, सविधान एक बड़ी important चीज इसले भी है, क्योंकि कई बार आज जिनके हाथ में शाषन व्यवस्ता है, और वी अच्छे लोग हो सकते है, क्या कि ये दावा कर सकते हैं कि कल जिनके हाथ में शाषन जाएगा, वे भी अच्छे होंगे, इस कारण से सविधान एक दाइरा बानता है, और ये भरोसा दिलाता है कि देखो, ये लिखा हुआ है, कोई भी व्यक्ति उस कुर्सी पर बैठे, वो इन नियमों का उलंगन नहीं कर सकता, इसलिए सविधान में एक तरीके से समझोते भी होते हैं, दक्षिन अफ्रीका का जिस समय सविधान लिखा गया सबसे अधबुत गड़ी ये थी, कि दक्षिन अफ्रीका का सविधान लिखते समय दो तरीके के लोग बैठे थे, एक अश्वेत लोग और एक श्वेत लोग, अश्वेत लोगों ने श्वेत लोगों से लड़ाई करके विजय प्राप्त किया था, लेकिन ये पहली बार था, जिससे जीते उन्हें भी सविधान बनाने में आमंत्रित किया गया, ये दुनिया का इकलोता देश था, और उसने ये भरोसा दिलाया, कि भली हम तुमसे नफरत केवल इस बात से करते थे, कि तुमने हमें गुलाम बनाय लेकिन हम सविधान के निर्मान के बाद ये नफरत भी समाप्त कर देंगे, ये बहुत अपने आप में अदबुत सविधान है, दुनिया में इसके जैसा उधारन कही और नहीं है, जिनसे जीते उनको भी आपने बिठाया और कहां, कि अब आपके भी अधिकारों की हम गयार लेते हैं, तो सविधान में पहला ये साथ रहे विभिन तरह के लोगों के भी जरूरी भरोसा और सयोग विक्सित करता है, जैसे दक्षिन अफरीका में लिखीत रूप से बाते आ गई, तो श्वेत लोगों को भरोसा हो गया, कि कल के दिन आज मुझ से हरा दिया, तो कल के दिन अश्वेत लोग मुझे मारने नहीं आएंगे, दूसरा ये सपस्ट करता है कि सरकार कैसे बनेगी, और फैसले लेने का अधिकार नागरी को और सरकार के पास कैसे होगा, ये सरकार के अधिकारों की सीमा तै करता है, और इसलिए जो सविधान के दाइरे में चलने वाली सरकार होती है, उसे कई बार एक शब्द से संबोधित किया जाता है, स्तीमित सरकार, क्योंकि ऐसी सरकार मनमर्जी से कुछ भी नहीं कर सकती, उसकी अपने बाउंडरीज है, और ये बाउंडरीज कोन डिसाइट कर रहा है, सविधान, जिसमें पहले से सारी बाते वड़नित की गई है, और हमें बताता है कि नागरीक, ये सरकार के अधिकारों की सीमा तै करता है, और हमें बताता है कि नागरीक के क्या अधिकार होंगे, और ये अच्छे समाच के गठन के लिए लोगों की आकानशाय, हमने अपने सविधान में ये बताया है कि हमारा एक राश्ट ऐ कैसा होगा जो विश्व शांती के लिए भी प्रयासरस रहेगा आर्टिकल 51 तो यह हमारा भविश्य बताने को तयार हैं कि हमारा राष्ट कैसा होगा आकान शाय मतलब हमारी भविश्य की इच्छाओ का प्रती तो चार बाते सविधान के अंदर का दोतिय तेजी से नोट कर सक अद्भुत चीज हैं यह आपको कही शायद ही मिलें पहला सविधान क्या बताता हैं लोगों के बीच का जरोरी भरोसा और सयोग आज जो लोग हमारे देश में हैं हो सकता हैं कि वे लोग किसी दूसरे के प्रती नफरत कर दे सविधान उनको रोकेगा कि सविधान तुम्हे ऐसे नफरत करने की अनुमती नहीं देता हैं दूसरा सरकार का गठन कैसे होगा फैसले लेने का अधिकार कैसे होगा तीसरा सरकार के अधिकारों की सीमा और नागरीकों के अधिकार चवथा अच्छे समाज के गठन के लिए लोगों की क्या अकानशाय रहेगी यह पूरा व की सविधान में निम्नमेंशे कोन सी बाते शामिल की जाती है तो एक बेहतरीन सवाल यहां बनाया जा सकता है। सविधानिक सरकार, constitutional government, ठीक है, आगे बड़े, फिर एक word आता है, constitutionalism, सविधान वाद, हमारे देश में क्व्यक्ति है, वैसे नेता है वो, पर जब भी कही रैली में जाएंगे, तो हमेशा बार-बार कहेंगे, हमारे सविधान में क्या ये लिखा है, क्या हमारे सविधान में वो लिखा है, तो जब कोई व्यक्ति हर बार सविधान को ही लेकर आ जाए, तो हम जनरल ऐसे विचारों वाले व्यक्ति को कहते हैं, कि वह सविधान वाद से प्रेरित है, सविधान वाद का मतलब होता है, सविधान की अनुसार शाशन का संचालन, सरकार सविधान की सीमाओं में बंधी रहती है, सविधान का हुना मात्र सविधान वाद की गैरेंटी, कारण है कि सविधान पर सभी लोग नियमित रूप से पालन नहीं कर रहे हैं, कुछ मंत्री कभी-कभी नफ्रती भाशन दे रहे हैं, और अगर सरकार उनको नहीं रोक पा रही हैं, तो फिर ये सविधान वाद का क्या हैं? उलंगन है, तो सविधान लिख देने से सविधान वाद नहीं ह क्यूंकि उसका क्रियानवयन बहुत ज्यादा ज़रूरी है, अगर क्रियानवयन सही नहीं है तो वो सविधानवाद भी फिर स्विकार नहीं हो पाएगा। अंतिम लक्ष रहेगा कि उसका कभी उलंगन नहीं होना चाहिए। अभिवेक्ति की स्वतंत्रता के लिए राज्य की शक्तियों पर क्या होना चाहिए। नियंत्रन जैसे हमारे देश में सविधान निर्माताओं ने इस पश्ट रूप से वड़नित किया हैं कि सरकार हमारे देश के किसी नागरिक को बोलने के लिए रोक नहीं सकते। आप कभी भी हमारे नियमों का उलंगन नहीं करेंगे। सविधान वाद शब्दों पर ध्यान देते चलेंगे। 2021 के सवाल देखते चलिए। सविधानिक सरकार ये सवाल तीन बार आया है। अब आप देखते चलना, सुनते चलो, सविधानिक सरकार का आशय क्या है। किसी राष्ट की परी संगिय, परी संगिय सरचना वाली एक प्रतीनिदी सरकार। क्या ये वर्ड कही था। कोई सरकार जिसके प्रमुक के पास नाम मातर की शक्तिया हो, कोई सरकार जिसके पास वास्तविक शक्तिया हो, कोई सरकार जो सविधान की सीमाओं से परिबद्ध हो, हम कहेंगे कि वो कहलाएगी समिधानिक सरकार। पर आपको सुनकर अचरज होगा कि continue, 2021 में सवाल था, 2020 का सवाल देखो, परिभाषा में से सविधानिक सरकार का अर्थ क्या, 20 में भी आया है, क्या कहेंगे आप, विधान मंदल द्वारा सरकार, लोकप्रिय सरकार, बहुदलिय सरकार, और आपको अचरज ही होगा, कि इतना बावजूद भी मेरे महान विध्यारतियों ने ऐसी चीजों को ज्यादा पसंद किया था, जबकि इसका जो आंसर था, ये बहुत कम लोगों ने सुना होगा, क्योंकि सीमित सरकार, उनके दिमाग में अलगी negative thought आ गए, जबकि इसका वास्तवीकर्थ क्या है, limited government, सीमित सरका 2014 में फिर से देखो, सवेधानिक सरकार वह है, जो राज्य की सत्ता के हित में व्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रभावकारी प्रतिबंद लगाती है, व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंद लगाती है, क्या आंसर आना चाहिए था ये वो प्रश्न है जिसको आप अगर पूरा लक्षमी कान पढ़ ले तो भी आंसर ना निकाल पाए क्योंकि पूछा बहुत ही सरल गया है तो आपने देखा कि सवेधानिक सरकार में तीन सवाल वो भी एक कई वर्ड के हैं कि सवेधानिक सरकार का अभिप्रा है क्या होता ह अब आते हैं सवेधान में जो आर्टीकल होता है वो कानून और धारा से कैसे अलग होता है देखो आर्टीकल वर्ड जो हो है वो केवल और केवल विशिष्ट रूप से सवेधान की धाराओं के लिए उप्योग किया जाता है जैसे कुछ चीजे ऐसी होती है जो यूनीक होत लेकिन सविधान में इसके लिए वर्ड यूज किया जाएगा अनुच्छेद, हिंदी में अनुच्छेद, अंगरेजी में आर्टिकल, जब कानून आएगा, तो वो कानून सविधान के अंतरगत बनाया जाता है, इसलिए उसके सेक्षन को, उसकी धारा को, हम आर्टिकल नही धारा शब्द से ही संबोधित करेंगे, नियम और वी नियमन पलीन को भी समझ लेते हैं, तो एक तरफ होता है सविधान, सविधान की मदद से बना कानून, कानून की मदद से बनते हैं नियम, नियम की मदद से बनते हैं वी नियम, इसको एक उधारन समझते हैं, जैसे हमार देश में 17 आर्टीकल जो अंटचेबिलीटी को समाप्त करने की बात करता है फिर उसके लिए हमने कानून बनाया एट्रोसीटी फिर एट्रोसीटी में नियम बनाये गए कि भई एट्रोसीटी का मतलब सारवजनिक इस्थान पर किसी को जो भी दिये गए हैं उनको अपमानित क करना फिर वी नियम का मतलब होता है कि उनको रेगुलेट करने के लिए हम और भी क्या-क्या कोशिशे करेंगे लोगों को अवेर करेंगे तो सविधान के अंतरगत कानून कानून के अंतरगत नियम नियम के अंतरगत वी नियम अंग्रेजी में constitution, law, rules, regulation तो regulation सबसे weak और constitution सब सबसे strong, याद रखेंगे अगर कोई चीज पहले regulation थी, अब रूल बन गई, रूल थी, अब लौ बन गई, और लौ थी और अब वह constitution आमें आ गई, तो चीजे भयानक होगी, जो लगातार लाल पीछे जा रहे है, आगे की कुरसिया खाली पड़ी हुई है, जब से किसी ने क ये वापीस आते हैं, the rules and regulation written in the constitution हम उसी को क्या नाम देंगे, article, सविधान के अनुरूप तक्षम बनाए गए बाद्धेकारी नियमों का समू, तो सविधान के अनुरूप तक्षम बनाए गए बाद्धेकारी नियमों का समू कहलाता है, article, article मतलब एक तरीके से सविधान के नियमों का ग्रूप है, सविधान में अनुच्य दोते हैं, जबकि कानून में धाराएं, कानून का अनुच्यत के अनुकूल होना जरूरी है, क्योंकि कोई भी कानून सविधान की सीमाओं का उलंगन नहीं कर सकता है, नियम कानून के अनुकूल होना जरूरी होते हैं, उप का बनेगा, Constitution का, Constitution के अंतरगत, Law, कानून का, कानून के अंतरगत, Rules, और Rules के अंतरगत, Regulation मतलब वी नियम, तो Reality में तबसे ज्यादा मजबूत होता है, उसके बाद, उसके बाद, तो सारे नियमों को कानून के अंतरगत होना चाहिए कि नहीं, तारे वी नियम भी कानून के अंतरगत होंगे, कानून भी सविधान के अंतर, कानून सविधान का उलंगन, पर सविधान के आर्टीकल किसी कानून का उलंगन कर सकते हैं क्योंकि वह सबसे शक्तिशाली है सविधानिक, गेर सविधानिक, साउधिक और असविधानिक पहला शब्द समझते हैं असविधानिक असविधानिक का मतलब होता है अनकॉंस्टिटूशनल, अनकॉंस्टिटूशनल मतलब जो समाप्त कर दिया जाएगा वो कहलाएगा कि वो हमारे देश के सविधान के नियमों का वाइलेशन है जैसे हमारे देश का 99-वा कॉंस्टिटूशनल अमेंड मेंड जिसे हमारे देश की सुप्रीम कोट ने अनकॉंस्टिटूशनल कह दिया तो अनकॉंस्टिटूशनल मतलब पूरी तरह से गलत अंग्रेजी में Unconstitutional Hindi में असवेधानिक, दूसरा होता है गेर सवेधानिक, वो लोग वे संस्ता वे चीजे जो सवेधान के अनुरूप तो हैं, लेकिन वे सवेधान में नहीं हैं, सवेधान के अनुरूप और सवेधान में न होना दोनों एक ही बात रहेगी किसके लिए, गे सवेधानिक का मतलब होता है कि उसका इसपस्ट रूप से सवेधान में कोई वर्नन और नाम नहीं है, पर बाद में सरकार ने उसको बनाया है, जैसे कि हमारे देश में सेबी, हमारे देश में इरडाई, हमारे देश में ट्राई, ये जो regulatory bodies हैं, इनका सवेधान में वर्नन, लेकिन सवेधान के नियमों के अनुरूप ही इनका निर्मान किया गया है, अभी तक हमने देखा सवेधान, सवेधान वाद, फिर सवेधानिक सरकार, फिर हमने देखे आर्टीकल, सवेधान, कानून, नियम और वी नियम, फिर हम बातचीत करने जा रहे हैं, सवेधानिक, ग वर्नन इस पस्ट्रूप से किस में है समिधान में उसका इस पस्ट्रूप से वर्नन किया गया है जो गेर सवेधानिक है वो सवीधान के अनुरूप है लेकिन वो सवीधान में वर्नित नहीं है और जो सावधिक है वो कानून की मदद से बनाए जाते है देखो जितने भी साव धीक मान लीजे कि बना तो था लेकिन फिर उसे क्या डिकलियर कर दिया तो वो खतम कर दिया जाता है तो इसका उधारन दे रहा हूं मैं सवेधानिक में हमारा बेस्ट इक्जामपल याद रखेंगे चुनाओ आयो क्या किसी आर्टीकल में वर्णन है की नहीं इसकी बड़ी सि सवेधान के आर्टीकल में दिया गया है जैसे कि GST काउंसिल ये भी हमारे देश के सवेधान में वर्णित की गई अब कुछ लोगों की दिबाग में आएगा सर जिस समय सवेधान बना उस समय तो नहीं था तो इस बात से कोई मतलब नहीं कि उस समय था कि नहीं था इस बात से मतलब है कि आज जो सवेधान की किताब छापी जाए तो उसमें उसका वर्णन आएगा या नहीं अगर आएगा तो वो सवेधानिक बन गया अगर वो नहीं आ रहा है आज भी तो वो गैर सवेधानिक माना जाएगा सावधिक मतलब कानून के माध्यम से बनाया गया कोई संस्तान जैसे इसका बेस्ट इक्जाम पर लेलो सेबी इसका बेस्ट इक्जाम पर लेलो इरडाई इसका बेस्ट इक्जाम पर लेलो ट्राई सब कुछ किसके माध्यम से बना था कानून के माध्यम से अब इसका एक जी यह हमारे देश में कानून के माध्यम से OBC के लिए बनाया गया एक सावधिक निकाय था पर 102 सविधान संशोधन में अब उसको हमने जग दे दी हमारे सविधान में आर्टिकल 338B के अंतरगत तो इसका मतलब क्या हो गया आब वो सम्वेधानिक और जब कोई चीज सवेधानिक बन जाएगी तो कानून से ज्यादा सशक्त चीज क्या होती है सम्वेधान तो उसकी शक्तिया और भी ज्यादा बढ़ जाएगी इसका मतलब है कि चीजे सवेधानिक बाद में भी बनाई जा सकती है तो सवेधानिक में अपने दिमाग से एक प जो सविधान के अनुरूप लेकिन वर्नित नहीं वो non-constitutional या statutory वो दोनों शब्द लगभग एक है बट सावधिक शब्दकाज वास्तवी करते हैं किसी कानून के अंतरगत बनाई गई संस्ता जैसे हमारे देश में National Green Tribunal NGT एक कानून के तहद बनाई गई 1986 का पर्या वर्न यह कानून तो उस कानून में वर्नन किया कि भही हम एक संस्ता बनाएंगे जो पर्यावरन के मामलो का निर्नाय लेगी उसका नाम रखेंगे NGT तो यह कानून की सहायता से बनाई गई संस्ता होगी और अगर ऐसी कोई संस्ता है जो ना सविधान में है ना वो कानून के प्रोवीजन है बस मंत्री मंडल या कार्यपालिका को लगा और उन्हें बना दिया तो हम उसको कहते ना तो वो constitutional है ना वो statutory है मतलब वो non constitutional non statutory body है साधारन सी body है जिस दिन भी मंत्री मंडल को लगा खतम कर देगी इस मंत्री मंडल को खतम करने के लिए वापिस संसद में कानून पारित करना पड़ेगा और जैसी संस्ता को खतम करने के लिए सविधान में संशोधन करना पड़ेगा और वो ज्यादा कठी नहीं कानून पारित करना हो तो 50% प्लस वन हो गया कानुत पर सभिधान संशोधन में विशेश बहुमत दो तिहाई की जरुवत पड़ेगी लोग सबा और राज्य सबा की और अगर वो बहुत विशेश प्रकार का हैं तब तो राज्यों की भी जरुवत पड़ेगी तो बहुत सरल किसको खतम करना है जो नौन constitutional non-statutory है जो statutory है उसके लिए भी खतम करने के लिए बहुत सारी जरुवत संसद में काम करने की पड़ेगी पर जो constitutional body है उसे खतम करने के लिए constitution को ही बदलना पड़ता है जिसको हम constitutional amendment कह देते हैं फिर आते हैं एक राज़ शब्द पर गौर करेंगे देखो हमारे देश में जो राज़ वर्ड यूज करते हैं मध्यप्रदेश, महराष्ट, गुजरात, राजस्थान, बिहार, उत्तरप्रदेश ये राज़ हम बोल देते हैं पर ये हमारे देश के सविधान निर्माताओ उने जान बूच कर गलत शब्द यूज किया, उसका कारण था क्योंकि जब देश आजाद हुआ, तो कई साली देशी रियासते थी, तो हम सोच रहे थे कि उनको रियासते कह दे, पर रियासते कहने का नुकसान क्या होगा, कल के दिन कोई राजा फिर खड़ा हो जाएगा, और वो कहेगा ये तो मेरा ही था, आज भी मेरे नाम पे चल रहा है, तो हमने इस बात की साउदानी बरतने के लिए नाम ही खटम कर दिया, और हमने एक ऐसा नाम डाला जो बली गलत था, लेकिन बोल दिया, कि अभी राजस्थान राज्य होगा, ये यूपी राज्य होगा, ये हिमाचल उत्तराखन राज्य होगे, बट राज्य की वास्तवीक परिभाशा ये नहीं है, समझेंगे, राजाओ के राज्य होते हैं, लेकिन जैसे राजा खतम हो गए, तो वास्तवीक रूप में राज्य का जगा ले लिया, राष्ट नागरीकों का होता है, और राज् जैसे आपका कोई मित्र आपके साथ आपके घर आया, तो आप उसको बोलते कि ये मेरा घर है, पर क्या तुम्हारा है, आज तुम्हारा मोडवा क्या आज मेरे पास जेब में पैसे नहीं है, एक कमरा बेज देते हैं, पॉसिबल है, क्योंकि कानूनी रूप में वो मकान तो मेरा ही है, तो राजाओ का राज्य होता था, क्योंकि राजाओ चाहे तो खुश हुआ राजा, तो राजा ने कह crystal कि आज हमारे जमीन का जो नौर्थिस्ट वाला हिस्सा है, आज हम तुम्हें सोप्ते हैं, तो राजा को अधिकार था न, कबळा करने का, आज देश की सर अधिकार के पास अधिकार नहीं है, हाँ लेकिन हम पॉलिटिकल साइन्स में राज्य का मतलब लेते हैं, चार शर्ते जो पूरी कर दे हम उस शेत्र को अंतरराष्टी स्तर पर क्या नाम दे देंगे? राज्य. पहला, जिस शेत्र में हमें क्या मिल जाए? जिसका एक अपना प यह कोई स्पाचित नहीं है, फिक्स्ड जियोग्राफिकल एरिया, वहाँ पर एक और्गनाइजड गवर्मेंट हो, और सबसे ज्यादा जरूरी वो कैसी गवर्मेंट हो? सम प्रभू, सम प्रभू का मतलब उसके उपर कोई प्रभू नहीं, सम प्रभू का मतलब वही अपन आप में प्रभू है, वह जो चाहे वो निर्ने ले सकती है, उस भोगोलिक शेत्रफल की जन संख्या के लिए, तो फिर से रिपीट कर रहे है, जो भी इंटरनेशनल लेवल में चार बाते फुलफिल कर दे हैं, उसको पॉलिटिकल साइंस में राज्य कह देते हैं, पहला वह एक पर्मनेंट पापूलेशन हो, दूसरा वहाँ एक और्गनाइस्ट गवर्मेंट और फिक्स जोग्राफिकल एरिया हो, और सबसी ज़रूरी है कि वहाँ एक संप्रभू सरकार, क्या मध्यप्रदेश की सरकार संप्रभू है, वो हमारे सरकार के दिशानिर्देशों का, के एक नया नाम रखते हैं, जिसे कहते हैं राष्ट राज्य, राष्ट राज्य में संप्रभूता आपके पाथ जरूर है, लेकिन आप किसी भी शेत्र को देने की ताकत नहीं रखते, मान लीजे कि भारत और बांगलादेश के बीच में किसी जगह पे जगड़ा था, और उस में समझोता हुआ कि ये गाव बांगलादेश में जाएगा और वो जगह भारत में आएगी, तो केवल मोदी जी साइन कर दे तो चीजे पूरी नहीं होगी, संसत की अनुमती लेनी होगी, संसत किसने बनाई, तो हमने जो चुनकर भेजा, उन्होंने, मतलब नागरिकों की अनुमती लेनी पड़ती है, तो यहां पर सरकार संप्रभू जरूर है, लेकिन वो वास्तविक संप्रभू नहीं होती, इसलिए मैंने कहा कि राज्य किसके होते थे रियल में, राजा होगे, जो जब चाहे तब अपना हिस्सा किसी को भी दे सकता, अब जैसे मैंने कहा कि आ नहीं, लेकिन मैं इस जगह पे रहता हूँ, मेरे अनुरूप ही सरकारों को चुना जाता हैं, और जैसे मैं जिसको वोट देता हूँ, उसके अनुसार सारी बाते होती हैं, तो अब हम नया वर्ड क्या यूज करते हैं, नागरीक जब किसी भोगोलिक शेत्रफल के प्रती सम मर्पित होकर उसके लिए काम करते हैं, तो वह राष्ट कहलाता है, क्योंकि उसको वो वास्तविक मालिकाना हक तो नहीं मिलता, लेकिन इंडाइरेक्ली मालिकाना हक मिलता है, राजा का ही वास्तविक मालिकाना हक होता था, लेकिन इस नई सरकार में अब मालिकाना हक वास्त था, क्लियर हैं, हम उसे कहेंगे राज, नया नाम राष्ट राज, मध्यप्रदेश, महराष्ट ये राज नहीं है, पॉलिटिकल साइन्स के अकॉर्डिंग, फिर अगर हम बातचीत करें, ये 2021 का सवाल था, और कठिन सवाल था, कौन सा शब्द राज को सबसे बेहतर तरीके से परिभाशित करता है, सुनना ध्यान से, व्यक्तियों का एक समुदा है, जो बिना किसी बाय नियंत्रन के एक निश्चित भूभाग में इस्थाई रूप से निवास करते हैं, जिसकी एक संगठित सरकार है, एक निश्चित भूभाग के राजनितिक रूप से संगठित लोग, जो सोयंपर शाषन करने, कानून और व्यवस्ता को बनाए रखने, अपने नेसरगीक अधिकारों की रक्षा करने, अपनी जीविका के साधनों को सुरक्षित रखने का अधिकार रखते हैं, बहुत से व प्राधिकारी तथा किंद्रिय प्राधिकारी के प्रति उत्तरदाई कार्य पाली का, तो सुन, अभी अभी सब ताजा पड़ा है, तो यह कह रहे हैं, वहां हालत खराब हो गई थी, क्योंकि राज्य की परिभाशा उन्होंने पूरा पॉलिटी पढ़ लिया, लेकिन कही र कारों ही आपको सही लगेंगे, इसलिए थोड़ा सा क्लियारिटी शब्दों पर जरूर रखेंगे, जैसे अमने अभी वर्णन किया, और उस पे बंधे रहेंगे, मतलब कारन है कि पूरा लिखा हुआ है वर्णन के साथ कई सारी चीजे, तो राज्य में केवल चार चीजे, जनसंख्या, निशिद भोगो लिक्षेत्रपल, संगटित सरकार, संप्रभूता, राज्ट और राज्य में अंतर, अब समझेंगे, राज्य रियल में कानूनी है, जैसे पिताजी के नाम पर मकान वास्तविक रूप में है, तो वह कहलाएगा राज्य, भई बली मेरे नाम पर वास्तविक नहीं, लेकिन पिताजी का है मतलब मेरा है, तो वह एक विचार है, मानसिक्ता है, वह कानून में कहीं लिखी हुई, कहीं भी लिखा हुआ है क्या उस कागज में कि पिताजी का है तो बेटे का भी हो गया, नहीं, लेकिन हमने माना ना कि वह मेरा भी मकान है, इसका मतलब वह एक ऐसा विचार है, जो केवल और केवल क्या है, mentality, कई सारी चीजे केवल mentality होती है, जैसे किसी भी brand का नाम, जैसे हमने कहा भई कि ये particular brand, तो brand कही से कहा तक कोई physical चीज नहीं है, बलकि हमारे अंदर की केवल क्या है, mentality है, मानसिक्ता है, तो राष्ट भी एक प शेत्र हमारा हैं, और हमें इसके लिए काम करना चाहिए, हमें इसकी रक्षा करनी चाहिए, हमें इसकी स्वच्छता पर ध्यान देना चाहिए, हमें इसके लिए अच्छी सरकार चुननी चाहिए, ये सब हमें बताने की कोशिश कर रही हैं, कि वह हमारी एक mentality बने, तो राज आज एक कानूनी कंसेप्ट है, जबकि राष्ट एक मानसिक, कालपनिक और भावनात्मक अउधारना है, यह भावनात्मक महसूस करादू मैं, आगे बैठ जाए जहां भी, जो भी लोग आएंगे, मानसिक भावनात्मक अउधारना, जिस समय भारत पाकिस्तान का मैंच होता है क्या भाव पैदा होता है, एक भी विकेट गिरा ऐसी सिचोशन में, तो ऐसा लगता है कि अब यह सामने आ गया, तो यह तुम्हारे अंदर भाव, मुझे पताओ, वो क्रिकेट अगर जीत गए, तुम्हें एक करोड मिलने वाले हैं, वो जीत गए कपके तुम्हारा फोटो हैं, यह मेरा है, और वो टीम मेरी है, तुम्हारे पडोस में रहते थे वो, लेकिन फिर भी तुमने मेरा कहां, तो यह सब क्या हैं, इमोशन है, राष्ट रियल में इमोशन है, पर एक छोटी सी बात, इस राष्ट के इमोशन जब बहुत ओवरलैप्ट और बहुत ज्याद मात्रा में पैदा हो, तो वो राष्ट को खतम करने की ताकत रखते हैं, यह देशी घी है, एक चम्मच खाओ, तो शरीर हस्ट पुष्ट रहेगा, एक दिन में एक किलो खालो, तो फिर लोग करांती कारी बन जाते हैं, इसलिए याद रखेंगे कि यह होना चाहिए, लेकिन ज्यादा नहीं, हिटलर ने केवल किस बलबूते अपने शाषन को स्ताफित किया, इसी राष्टवाद के नाम पर, मैं जर्मन को वही सम्मान दिलाऊगा, जिसके जर्मन हगदार है, पहले तो सवाल है किसके हगदार है, पर उसने एक भ्रम पैदा किया, आजकल हमारे वाट अगर आपने फॉर्वर्ट किया, तो आप सच्चे राष्टवादी, मतलब भगत सिंग सच्चा राष्टवादी नहीं, क्योंकि वो वाट्सप मेसेज फॉर्वर्वर्ट करने से चोग है, ये है राष्टवादियों की सबसे निचली सोच, कहने गाभिप्राय है कि राष् पूरा करने के लिए हमें प्रेरित करती है, तो ये emotions होते हैं, ये कानूनी होता है, लीगली चीज रहेगे, decision, जब हम कहते हैं, कि भई हमें सरकार चुन्नी है, तो हमने का सरकार क्यों चुन्नी है, तो उसका जवाब है निड़ने लेने के लिए, अब सवाल है कि सर निड़ने कोन से लेने हैं, पहला, निड़ने लेना है उस राज्य या राष्ट की सुरक्षा के, निड़ने लेने ह कि उस राष्ट का development कैसा होगा निर्नय लेना है कि क्या राष्ट के नागरिकों को justice मिल पाएगा या नहीं इसको तोड़ा practical समझते हैं आपने अपनी colony में दस लोगों का एक group बनाया और उन दस लोगों के group को जिम्मेदारी दी निर्नय लेने की तो वो group क्या निर्नय ले रहा है उस colony के development की और वो क्या निर्नय ले रहा है उस colony में justice की नियाए की इधर आजाए दोनों लोग दो लोग इधर बैठ जाए अब इधर दिहान देना decision मतलब सरकार क्या करती है decision लेती है कौन से decision लेती है तीन decision तुरक्षा विकास और नियाए के तो सरकार का गठन क्यूं किया गया हमारे द्वारा निर्नय लेने के लिए और जो निर्नय लिए जा रहे हैं उसका सबसे बड़ा तीन निर्नय लेने है security के development के और justice नागरी को के लिए फिर हम बातचीत करें शाषन, प्रशाषन, सूशाषन, इशाषन और smart शाषन देखो इशाषन का simple सा मतलब होता है digital रूप से किया गया शाषन जैसे UPSC का form भरने जा रहे है UPSC के form में जाती प्रमान पत्र हमें update चाहिए अगर आपने online आवेदन किया और वो मिल गया तो ये कहलाएगा E-shashan, smart शाषन अगर कोई व्यक्ती minimum resource में काम करके आ जाए तो उसे कहते हैं smart मान लीजे कि माता जी ने 20 रुपए दिये थे और आप जूला भर के सबजिया खरीद के लाएं तो माता जी कहेगे कि मेरा लाल smart है smart का मतलब minimum resource में result लाने की ताकत उसे कहते हैं smart government आपको यदि smart administrator बनना है तो आपको क्या करना होगा minimum resource में maximum पिता जी से आपने कहा मुझे IS बनना है पिता जी ने 1,00,00 रुपए दिये IS का selection होने के बाद पिता जी को 90,000 रुपए वापिस किये मात्र 10,000 में IS बन गए तो यह कहलाएगा smart student क्या यह बात समझ में आ रही है यह मतलब digital smart का मतलब हुआ minimum resource में करने वाला अब थोड़े से शब्दा आते शाषन और सू शाषन पहले देखो सू शब्द जहां भी जूड़ जाए positivity के लिए जैसे सपूत कपूत सपूत मतलब अच्छा पूत कपूत मतलब बुरा पूत तो क नेगेटिव सपॉजिटिव जैसे एक और जगह पर आता यह शब्द आपको कही बार देखा होगा कि समवेग समवेग मतलब एक निशित दिशा का वेग तो सूशाशन का शब्द मतलब होता है एक positive government एक ऐसी सरकार जो अपने नागरीकों के कल्यान के लिए काम करती है वे इसलिए नहीं बनती है कि उन्हें बंगला और गाड़ी चाहिए बलकि वो इसलिए बनती है ताकि वो देश के लिए नागरीकों के लिए बेहतर तरीके से निर्ने ले सके तो एक good governance को एक अच्छे शाशन को हम क्या नाम दे देते हैं सूशाशन शाशन एक साधारन शब्द है जहां निर्ने लिए जाते हैं वो शाशन कोई भी कर सकता है राजा भी तानाशा भी चुनावी सरकार भी कोई भी जैसे उत्तरकोरिया का मुटासा आद नहीं है तो फिर वो केवल क्या है शाशन देखो प्रशाशन ये जो शब्द है प्र का मतलब होता है supportive प्र मतलब शाशन में मदद करने वाला संस्तान जैसे हमारे देश की जो सरकार है वो नीती निर्मान करती है कानून बनाती है कानून का क्रियानवैन वो करने सोयम वो इसका दायित वद जिन लोगों पर सोपती है वो शाशन के अंतरगत काम करने वाले लोगों का ग्रूप है उन्हें कहा जाता है प्रशाशन तो ई शाशन डिजिटल रूप से किया गया smart minimum resource में किया गया सू शाषन अच्छा किया गया, शाषन मतलब केवल निर्नय लिये गये और प्रशाषन मतलब शाषन की साहता के लिए लोगों का समू जो उन शाषन के निर्नयों को लागू करवाएगा, जैसे एक पिताजी है, पिताजी को तयारी करने के पैसे मांगो तो दो थपड मारते है फिर से कुछ भी का गलती हो जाए, चार थपड मारते हैं, तो यह शाषन, ठीक है? पिता जी है, जब आपको जरुवत होती है, तो वो खड़े हो जाते हैं, कि गभरावने, मैं हूँ तुमारे साथ, जब गलती करते हो तो थपड भी मारते हैं, यह है सूअशन, पिता जी है, गल्ती करेंगे तो इधर बताते हैं, यह गल्ती तुमने की, ऐसा न करो इसकी जगह, तुमने यह करना चाहिए था, अभी शाशन, शाशन का सबसे सुन्दर तम रूप है, अभी शाशन, जिसमें गल्ती पर भी आपको सिखाया जाएगा, कि यह ऐसा करना नहीं चाहिए, और अभी शाशन, फोन पे ही सुदा देते हैं, यह क्या लगा रखा है, डिजिटल शाशन, बाकी स्मार्ट का मतलब तो चलता ही रहता है, तुम मांगते सव हो, पिताजी भेशते दस है, समझ जाओ की स्मार्ट शाशन चल रहा है, तो यह सब गवर्मेंट, उसे कहते हैं संप्रभूता, संप्रभूता का मतलब देश का किसी बहारी शक्ति, अत्वा किसी अन्य देश के नियंत्रन से पूर्णत मुक्त होना, या देश के आंतरिक और बहारी व्यवस्ता के स्वतंत्र रूप से संचालन, समझना, यदि किसी भी देश के या आंतरिक और बहारी निड़नें कोई देश कोई दूसरा देश प्रत्यक्ष रूप से उस पर कब्जा करके छीन लें तो इसको कहते कोलोनिजम, ओपनिवेशी शाशन, मतलब उसके देश के निडनाई, उसका नागरीक नहीं ले रहा हैं, बल्कि कोई दूसरा देश उस पर कबजा करके कर रहा हो, तो इसको कहते है कोलोनिजम, और अगर मान लो कि उस पर कबजा किये बगेर, उसके निडनायों को प्रभावित कर रहा हो तो ऐसे शाशन को कहते हैं नव ओपनिवेशिक शाशन न्यू कॉलोनिजम जैसे चाइना नेपाल के निर्णयों को बदलने की ताकत रखता है तो हम कहेंगे कि आज नेपाल भले ही डाइरेक्ट गुलाम ना हो पर इनडाइरेक्ट वो भी गुलाम है क्योंकि जो वे कबजा कर लो तो उपनिवेशिक इनडाइरेक्ट विना कबजा की अपने अनुसार निर्णय लेने के लिए मजबूर करो नव उपनिवेशिक तो कोई भी सरकार यदि अपने आंतरिक और बाहरी निर्णय लेने के लिए स्वतंत रहतों से कहेंगे संप्रभु इसको ने कहा कि तुम हमारे बगेर ऐसे निर्णय कैसे ले रहे तो माता या महिला जन्म से लेकर मृत्यू तक संप्रभु नहीं बन पाए उन्हें संप्रभु बनाना ही महिला सशक्ती करन है संप्रभु बनाने का मतलब हुआ कि वो निर्णय ले सके कोन से तीन अपनी सुरक्षा के अपनी विकास के अपने लिए जस्टिस वाले वो तै कर सके कि उसे क्या करना है मानलो अगर वो थोड़ा देरी से आ जाए तो पिता जी या भाई रोग देगा अगर वो किसी भी किसाथ हस्किल कर बात कर रही है तो माता जी कहेगे कि तुम्हें यह अच्छा नहीं करना चाहिए यह ऐसा करना नहीं चाहिए तुम्हें शोभा नहीं देता और इस कारण से संप्रभूता चीनी जाती है और वही संप्रभूता कभी प्रत्यक्ष रूप से और कभी अप्रत्यक्ष रूप से तो देश की आंतरिक और बहारी विवस्ता जब स्वतंतर रूप से चला अस्यता लेकर रखी हुई है तो मान लिजे कि WTO ने कोई निर्नय दिया और उस निर्नय के प्रभाव में भारत ने अपने देश में कानून बदल दिये तो क्या आप ये कहेंगे कि सर हम तो कह रहे थी कि हम संप्रभू है लेकिन WTO के निर्नय ने हमारे निर्नय को बदल दिया तो हम क्या कहेंगे कि अब संप्रभू नहीं रहे हम अभी भी संप्रभू है क्यों कि उसका सबसे बड़ा कारण है वो संस्ता कॉपरेशन सयोग के बलबूते चल रही है और सयोग में तो एक दूसरे की बात माननी पढ़ती है उससे आपके अधिकार खत्म नहीं होते दूस तो इसका मतलब है कि हम क्या है संप्रभू है किसी अंतर राष्टिय संस्ता के निर्नयों से प्रभावित होकर हमारे निर्नय यदी बदलते तो उससे संप्रभूता पर प्रभाव नहीं पड़ता क्योंकि वह सयोग की भावना पर आधारी थै हमें दबाव पुर्णया तो राष्टमंडल की सदस्यता राष्टमंडल मतलब कॉमन वेल्ट की सदस्यता भारतिय संप्रभूता को सीमीत करती यह तब का विवाद है जब हम सविधान लिख रहे थे और कॉमन वेल्ट के हम सदस्य बन गए अब कॉमन वेल्ट का मुख्या कोई चुना नहीं जाता व बड़ा उधारन है, अगर सदसदा त्यागनी की अनुमती नहीं होती, तो फिर हम कह देते कि हम फिर संप्रभु नहीं है, इसका उत्तर देते हुए जबाला नेरु ने कहा कि भारत द्वारा यह स्वतंत्र इच्छा से किया गया समझोता है, जिसे भारत द्वारा कभी भी थोड़ आजा सकता है, यहाँ एक छोटा सा पेरेग्राफ मुझे याद आता है, नैतिक कृत्य का, नैतिक कृत्य का मतलब होता है, मोरल एक्ट, जब कोई वेक्ति अपनी मर्जी से कोई निर्ने ले, तो वह मोरल एक्ट है, क्योंकि वह अपनी बुद्धी का उपियोग कर और अगर वह अपनी अनुसार न लेकर, किसी की अनुसार निर्ने ले रहा है, जिसमें अपनी बुद्धी का उपियोग नहीं करता, तब हम उसे कहते कि वह मोरल एक्ट नहीं है, तो अपनी स्वतंतरता से लिया गया एक समझोता, स्वतंतरता से किया गया निर्ने, समाजवाद का मतलब बहुत ही गहरा है समाजवाद का साधारन सा अर्थ यहां यह लिया जाता है कि भही समाजवाद मतलब पूरे संसाधनों पर तरकार का कब्जा पहली बात तो यही होती है सोशलिजम फिर हमारे देश में समाजवाद कैसे क्योंकि हमारे देश में तो प्राइवेट इस्कूल प्राइवेट कॉलेज प्राइवेट अस्पताल प्राइवेट बसे प्राइवेट ट्रेने प्राइवेट एरपोर्ट भी होने जा रहे हैं तो क्या हमारा देश पिर समाज तो हमारी सुप्रिम कोट ने का कि हमारा समाजवाद नया है। दुनिया में अलग है। हमारा अलग है। कैसे? दुनिया वाले समाजवाद का मतलब सोचते हैं कि संसाधन नागरीकों के या सरकार का पूरा कबजा। हमारा समाजवाद है समानता लाने का। हमारा समाजवाद है इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन का, समाजवाद कई डाइमेंशनों से मिलकर बना है, जिसमें इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन का मकसद भी होता है, पर हमारा समाजवाद केवल इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन पर बेजड है, हमारा समाजवाद जिसमें गरीबी नहीं होगी, हम हमारा समाजवाद जिसमें सभी लोगों को बराबरी का दर्जा मिलेगा, पर हमारा समाजवाद वो परंपरागत, ट्रेडिशनल सोशलिजम नहीं है, जिसके बलबूते सोशलिजम की कलपनाई की जाती है, सेद्धान्तिक रूप से समाजवाद से तात्पर्य उत्पादन और वित्रन के साधनों पर राज्य का नियंत्रन, ट्रेडिशनल सोशलिजम यही है, जिसमें यह कहा जाता है कि उत्पादन और वित्रन के साधन पर किसका कबजा होगा, मतलब फैक्टरी किसकी होगी, सरकार की, बस किसकी होगी, सरकार की, एरपोर्ट किसके होंगे, जितने हव पाईजास सब किसके होंगे, बढ़ हमारे यहाँ पर ये समाजवाद नहीं है, 42 वे सविधान संशोधन में 1976 इंद्रा गांधी स्वर्नसिंग कमेटी की सिपारिश पर उद्देशिका में क्या वर्ड जोडा, समाजवाद, जिसे डियस नकारा बनाम भारत संग में 1983 में सुप् उपेक्षा आउसर किया समानता इत्यादी को समाप्त करना है, ये महोदय पहुच गए थे कि सर समाजवाद की इंटरनेशनल डेफिनेशन के अकॉर्डिंग तो हम समाजवादी है नहीं, फिर ये क्यो शब्द जोडा इसको हटवाओ, तो उन्होंने का हटानी की कोई जरू समाजवाद कोई बुरा शब्द नहीं है, समाजवाद समानता की और प्रेरित करने वाला एक बेहतर कंसेप्ट है, तो हमारा समाजवाद क्या है, समानता का है, हमारा समाजवाद राज्य को अधिकार नहीं देता, कि वो पूरे कबजे कर ले, अगर समाजवाद सच में होता ट्रेडिशनल वाला तो ये कोचिंग संस्ताने ये सारी चीजे भी किसकी होती फिर सरकार की ऐसा तंत्र जहां व्यक्ति को अपने संपत्ती रखने का कोई अधिकार न हो जैसे इस समय बेश्टू दारन ले सकते हैं उत्तर कोरिया क्यूबा वो मोटा सा आदमी कुछ भी कर सकत है वो जब चाहे किसी की प्रॉपटी चीन सकता है यहां संभव है क्योंकि यहां पर तो कोई चीनने आएगा तो हम सुप्रीम कोड जाएंगे कि महोदय मेरी प्रॉपटी चीनना कैसे यहां तो बुल्डोजर चलाने पर हम सुप्रीम कोड चले जाते हैं वहां वो व्यक्ति कुछ भी कर सकता है तो हमारे देश का जो समाजवाद है वो समानता का है भारत में लोकतांत्रिक समाजवाद है उत्पादन वित्रन के साधन पर नीजी और सार्वजनिक दोनों शेत्रों का अधिकार है भारतिय समाजवाद का चरित्र गांधी वादी समाजवाद की ओर है अभी आये नहीं और सविधान की सभा की अंतिम भाशन से पहले ही चल बसे तो नहरु जी ने एक शब्द यूज किया था अंतिम भाशन में और कहा था कि हमें एक महान व्यक्ति के लक्ष को पूरा करना है और गांधी जी ने लोकतंत्र की जो परिभाशा दी थी वो यही थी क यदि कोई भी व्यवस्ता अंतिम व्यक्ति को उसके न्याय उसके विकास के अवसर और उसकी सुरक्षा का दाइत्व पूरा करने की ताकत रखती है वही सच्चा लोकतंत्र है वही लोकतंत्र सच्चा और जूटा कई टाइब का है चुन लेना सरकार तो यह लोकतंत्र नही बलकि कई सारी उसमें बातें जोड़ी गई है इसलिए याद रखेंगे कि गांधी जी के अकॉर्डिंग उपेक्षा अभाव अवसर गरीबी ऐसी चीजों का होना लोकतंत्र का सच्चा अर्थ नहीं है तो जब ये खत्म होगी तब हमारे देश में क्या इस्थापित होगा त समाजवाद सेकुलरिजम पंथ निर्पेक्ष्टा ये शब्द थोड़ा समझ लेते हैं कई बार किताबों में इसके लिए धर्म निर्पेक्ष शब्द उपियो किया जाता है हम उसे मानते हैं कि वो सही शब्द नहीं है उसके बहुत सारे कारण है धर्म निर्पेक्ष्टा से जुड़े हुए इधर ध्यान देंगे सबी लो धर्म शब्द पहले समझ लीजे धर्म रियल हिंदी शब्द है अंग्रेजी में इसका कोई ट्रांसलेशन है ही नहीं रियल में धर्म का मतलब होता है वास्तविक रूप में करतव्य जिने मैं धारन करूगा धर्म का मतलब होता है मेरी जिम्मेदारी मेरे दाईत्व मेरे उत्तरदाईत्व मेरी जवाब देहिता जैसे धर्म कई प्रकार के है एक शिक्षक होने का मेरा एक शिक्षक धर्म है एक पिता होने का मेरा एक पित्रत्व धर्म है माता होने का मात्रत्व धर्म है विध्यारती होने का एक व जवाब देहिता उसके करतव्य, पर कोई वर्ड कहे दे धर्म निर्पेक्ष, उस मीनिंग में, तो यह संभवी नहीं है, कोई अपने जवाब देहिता से निर्पेक्ष होकर, सची जवाब देहिता कैसे निभा सकता है, क्योंकि जवाब देहिता में निर्पेक्षता की का डेवलपमेंट वहा बहुत पहले हो गया था बाद में पश्शिम में गया तो पश्शिम वाले कई बार हमारे शब्दों को प्रॉपर तरीके से समझ नहीं पार तो जैसे होता है ना जिसको जितनी समझ उसने उस वैसा आर्थ निकाल दिया पंत निर्पेक्ष का मतलब होग कि रियालिटी में आस्ता या इश्वर को प्राप्त करने का एक मार्ग है सरकार उसमें से किसी मार्ग का समर्थन और ना ही किसी मार्ग का विरोध करती है पंत निर्पेक्ष का मतलब हो यहां लिया जाएगा व्यक्ति का उसके इश्वर के साथ जो जुडाव का तरीका है उ कि धर्म का वास्तविक मतलब होता है करतव्य ड्यूटी जो कि हर व्यक्ति के अलग लग है जैसे हिंदू धर्म नहीं बलकि हिंदू को कई पंथो का समू कहलाता है शेव प्रंथ है वेश्णव प्रंथ है ऐसे कई पंथ है इसमें तो कई सारे पंथो का समू है यह वैसे हिं संचोदन 1976 में जोड़ा गया कि भारत का कोई धर्म निया भारत का मतलब सरकार का सरकार का कोई धर्म नहीं होगा सबी धर्मों के प्रती सरकार समान व्यवभार करेगी और धर्म के आधार पर किसी व्यक्ति के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा और सरकार धर्म के मामले में तटस्त रहेगी, तटस्त का मतलब होता है, हस्तक्षेप नहीं करेगी, चुक्चाप रहेगी, फिर सवाल है, ट्रिपल तलाक में न्यायपाली का वो भी तो सरकारी थी, क्यों बीच में आ गई, शबरीमाला मंदीर में सरकार, या न्यायपाली का फिर बीच में क्यों आ गई, तो यहां पर सरकार के तटस्त होने का मतलब है third empire, जब तक तुम अच्छा खेल रहे हो, सही खेल रहे हो, हम तुमें कोई disturb नहीं करेंगे, लेकिन तटस्त का मतलब मेरा चुप रहना नहीं है, जहां violation होगा, जहां मानव के अधिकारों का उलंगन होगा, मैं वो धर्म के नाम पर भी स्विकार नहीं करूगा, हमारी तटस्तता सक्रिय तटस्तता है, निश्क्रिय नहीं है, निश्क्रिय तटस्ता का मतलब होता है, जगडा हो रहा है दो लोगों के बीच में, अच्छा मजा आ रहा है, इसको कहते हैं निश्क्रिय तटस्तता, सक्रिय तटस्ता का कि वो लड रहे थे, हमने का थोड़ा धंग से लड़ो यार, तो इसको क्या कहेंगे, सक्रिय तटस्तता, या फिर हम उनको दोनों को क्या कर रहे हैं, रोक रहे कि पहले हमें बताओ तो सही हुआ क्या, फिर हमें मज़ा जादा आप आपाएगा, तो इसको क्या कहेंगे, सक्रि एक्टिव रहना तो हमारी पंत निर्पेक्षता कैसी है सक्रिय वाली है हम चुप बैठने वाले पंत निर्पेक्ष नहीं है यह सुप्रीम कोट ने पिछले तीन चार वडशों में क्लियर कर दिया है ने तो लोगों को लगता था कि धरम के नाम पर कुछ भी कर लेंगे और को कोई बोलने वाला नहीं होगा धरम के नाम पर जूट बोला जाए धरम के नाम पर किसी को मुर्क बनाया जाए सरकार को वहां खड़ा होना पड़ेगा क्योंकि हमारी पंत निर्पेक्षता सक्रिय तटस्तदा वाली है यह शब्द याद रखेंगे कि हम न्यूट्रल जरूर है लेकिन एक्टिव न्यूट्रल है हमेशा अबजव करते रहेंगे जहां गलत हुआ बीच में खड़े हो जाएंगे कि ये स्विकार नहीं है भली ये मामला तुमारे रिलीजन का भी क्यों ना हो अब सवाल है किन बेसिस पर हम खड़े होंगे तो उसका सबसे बड़ा आध नहीं दिया है विभिन धर्मों के बीच परसपड सामजस्य और मूलभूत एक्टा इस्थापित करने के उद्देश्य से राज्य द्वारा तटस्त ना रहकर सक्रिय भूमीका का निर्वान ये सुप्रीम कोट के शब्द है कि हम तटस्त ना रहकर सक्रिय भूमीका लेकिन इसको वास्तविक रूप में उन्होंने कहा सक्रियता तटस्तता के साथ केवल हम तभी एक्टिव होंगे जब कोई चीज गलत होगी फिर वो शब्रीमाला मामला हो या ट्रिपल तलाग का मामला हो हाला कि पंथ निर्पेक्षता को 42 सविधान संचोलन 1976 के माध्यम से भारतिय सविधान की उद्देशिका में जूडा गया किन्तु इसका यह तात्परेने की भारत इसके पूर्व पंथ निर्पेक्ष नहीं था था इसका सबसे बड़ा प्रमान है आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 कि हमने अपने देश के सबसे अल्प समुदाय को भी वही सारे अधिकार दिये जो कि बहु संख्यक को मिलते हैं बहु संख्यक को अधिकार देने की जरुवत नहीं होती क्योंकि बहु संख्यकी बहुमत में होता है इसलिए वो अधिकार अपने आप उसे मिल जाते हैं आर् किसी को वोट देने का अधिकार केवल धर्म के आधार पर नहीं दे सकते. Article 15 में समानता की बात है, Article 16 में समानता की बातकीत है, 25-28 आपने वादा किया है कि सरकार Article 27 में क्या कहती है, धर्म के नाम पर कोई टैक्स वसूला नहीं जायेगा. तो इसलिए तो हमारे मंदीर मजजित कही पर भी सरकार टेक्स हाँ, कुछ संस्ताय सोयम मतलब प्रेरित होकर टेक्स जमा करती है, वो उनकी मर्दी है, लेकिन सरकार कोई टेक्स लगा नहीं सकती, 42 वे सविदान संचोधन के माध्यम से केवल इस छवी को अधिक क्लियर किया ग अबरायम लिंकन के, लेकिन इसमें भी मुझे पसंद है अंबेटकरजी के शब्द, जन्ता के लिए जन्ता द्वारा चुना गया शाशन, जिसमें सभी की सहभागिता हो, वही आपने जन्ता ने चुना, लेकिन हो सकता है कि हमारे देश में दस तरीके की जन्ता थी, चार ज जन्ता ने मिलकर चुना, चार जन्ता ने निर्ने लिए, बाकी छे लोगों को तो पार्टिसिपेटी नहीं करने दिया, तो हम क्या कहेंगे ये, कि ये कौन सा लोकतंत्र है, आगे आजाओ मेरे लान, ये कैसा लोकतंत्र, तो अंबेटकरजी क्या कहते है, तभी की सहभागि और उसमें भी लोकतंत्र का मतलब केवल सरकार का चुन लेना भर नहीं है, बलकि वास्तविक निर्ने लेने की ताकत उसी सरकार के पास हो, जो चुनी हुई हो, तो लोकतंत्र माना जाएगा, उसमें भी वही सरकार लोकतंत्री कहलाएगी, जहां पर सरकार के निर्ने नागर लोकतंत्र का मतलब यह केवल एक साधारन परीभाषा है पर यह उसका वास्तवी कर्थ बहूत गेहन्तम हो सकते है नागरिकों के सम्पूर्न बॉधिक विकास से संबन्दित देखो लोकतंत्र में कुछ हो ना हो पर सबसे ज़्यादा जरूरी है नागरिक का सक्रिय होना कलपना करते हैं एक छोटा सा उधारण मान लेते हैं कि हम टाइम मशीन में आपको पंद्रवी या चौदवी शताबदी में ले जाए दिल्ली में यही इसी जगह से अब मैंने आपको दिल्ली में भेजा चाननी चोक के इलाके में शाशन चल रहा है दिल्ली सल्तनत काल का आप एक नागरिक से मिले आपने पूछा क्या आपको राजा पसंद है उसने का कैसी बाते कर रहे हैं और ऐसे सवाल मत करो किसी ने सुन लिया क्योंकि वो निश्क्री है उसको ये भी नहीं पता है कि भई ऐसे अधिकार होते हैं नागरिक के पास क्योंकि लोकतंत्र में जिये नहीं फिर आपने गल्ती से कह दिया मुझे तो बक्वास लगता है राजा वहां से सभी लोग हो सकते हैं भाग जाए कि बोले मैंने सुना ही नहीं क्यों कैसा क्यों कह रहा हूं मैं क्योंकि उन लोगों ने अपनी जिंदगी लोकतंत्र में बिताई नहीं है तुम्हें लगेगा कि लोग ऐसा बिहेव क्यूंकि तुम लोकतंत्र में रहे तो आज तुम्हें एक्टीव हो गए उ U सक्री नोगिए तुम्हें अपने अधिकार पता ए तुम्हारा बधिक विकास राजनेतिक रूप में हो चुका है तुम्हें पता है कि सरकार की बुराई कैसे की जाती है कल्प ना करो अकबर का शाषन चल रहा है तुम्हे टाइम मशीन में आवाँ उतर अगा रखाया को बुलाओ जरा हो सकता है सैनिक वही सड़ धड़ से कि अभीप्रा ये है क्योंकि उस सैनिक कोई आदत नहीं है कि अकबर को कोई अकबर कह दे अब मैं कितनी कारण ये है अब मैं बान लीजे कि हमने मोधी जी को मोधी जी ना कहकर केवल मोधी कहा कि मीडिया में लोग मोधी ही कहेंगे वो जी शब्द कहें जरूरी नहीं है कारण ये है कि लोकतंत्रा में ये बढ़िए मालिक नहीं है वो आज है कल हटाया जाएगा दूसरा उसे हमने चुनाए अपनी सर्विस के लिए व्यक्ति है तो लोक्तंत्र की सबसे बड़ी खासियत है कि वो नागरीकों का बोधिक विकास का और अप्रत्यक्ष जाहा जनता डौरा डाइरेक ना चुने जाए इन डाइरेकली जनता किसी को चुने जाए तो याद रखेंगे कि हमारे यहाँ प्रत्यक्ष लोक्तंत्र नहीं कि हमारा राष्टत पति भी प्रत्यक्ष लोगतंत्र का उधारन है हमारा प्रदान मन्त्री भी अप्रत्यक्ष क्लिद्भू कि नाम परमद्दान के और वही सब से शक्ती प्राप्प कर ले तो हम कहेंगे डाइरेक्ट डेमोकरेशी सवाल है न, पूरी किताब धून लेना, पलट लेना सारे पन्ने, पर ये पॉइंट नहीं मिलेगा, लोक वर्चु लाई in the fact that is called into activity, साधारन पुरुष और महिलां पालक नेत्रत्व को सशक्त बनाने वाली पद्धती है, गती शिल्ता और दूर दर्शिता से युकत एक बहतर करताओं का एक समू है, ये कैसा सवाल है न, कि मैं दावा करताओं पर लेना जितनी किताबे में नहीं है, तो उत्तर शायद ही निकल पाएगा, अदुबुत सवाल है UPSC के, ये सवाल मैं करता है, कि UPSC सवाल वही पूछती है, जो कुछ किताबों में सीमीत है, वो बहुत साधारन मीत है, इतनी बातें समझ पा रहे हैं, प्रकार इसलिए कह देते हैं, पंचायते, वहां ग्राम सभा तो डाइरेक्ली लोग भारत का लोगतंत्र कोन सा है, इन डाइरेक्ली इसके पीछे यत्तर कहें कि सविधान में भारत में राष्ट्रपती को लोगतंत्र का निर्वाचन जनता द्वारा सीधे वोट दे कर नहीं, बलकि जनता के चुने हुए रिप्रेजेंटेट्र वोने मिल कर चुना है, लोगतंत्र की कुछ भयानक परिभाशा है, वो अपना शोशक आप बन जाने का अधिकार देता है, क्योंकि लोगतंत्र में कई बार भीड तंत्र होता है, जहां इस बात पर गौरी नहीं क्या जाता है कि चुना गया व्यक्ति सही निर्ने ले पाएगा की नहीं, पर वो अच्छा भाशन दे देता है, तो हम कहतें कि वो बेटर नेता है, इसलिए लोगतंत्र की एक और परिभाशा क्या कहती है, लोगतंत्र हर व्यक्ति को अपना आप बन जाने का अधिकार देता है। लोकतंत्र का मतलब अपने ताना शाहों का चुनाव करना, पर उनके मूँ से अपनी इच्छा की बाते सुनने के बाद, मतलब एक नेताया जिसने तुमें भ्रमित किया कि मैं ये करूगा, मैं वो करूगा, मैं ऐसा करूगा, या मैं वैस करूगा, जब कि कुछ नहीं होने वाला है, फिर भी तुमने उनी को वोट डिया, तो इसका मतलब होता है, लोकतंत्र का मतलब अपने ताना शाहों का चुनाव करना, पर उनके मूँ से अपनी इच्छा की बातें सुनने के बात, व्यक्ति की न्याय प्रियता लोकतंत्र को पार लेकिन अन्याय के प्रति व्यक्ति का रोझान लोकतंत्र को जरूरी बनाता है, आप उनका होता है जिनकी और लोग जुके होते हैँ, अब लोगों के जुकने का कारण किसी का शोशन भी तो हो सकता है, आप बहूमत ही सुस्त EMF इसलिए प्राप्त कर पा रहे हैं, क्योंकि आप ये बता रहे हैं कि अगर मैं जिता तो सामने को निपता दूँगा। तो इसका मतलब क्या है ये? अन्याय के प्रति व्यक्ती का रुझान लोकतंत्र को जरूरी, क्योंकि तभी सरकार बन पाएगी जब बहुमत में आएगी, लोकतंत्र शाशन का ऐसा तरीका है, जो सुनिश्चित करता है कि हम जैसी सरकार के लायक हैं, वैसी सरकार ही हम पर शाश है, क्योंकि लोकतंत्र में आपकी मेंटलिटी ही वोट तय करेगी, और जो आपकी मेंटलिटी है, वैसी मेंटलिटी वाला आदमी आपके उपर शाशन करता है, आप कभी लोकतंत्र को दोश मत दीजे कि सरकार कैसे गलत आ गई, आप गलत थे, क्योंकि आपने चुना गलत है इसलिए सरकार भी वैसी ही मिल गई है, लोकतंत्र की सारी बुराईयों को अधिक लोकतंत्र से ही दूर किया जा सकता, एक और अद्बुत्सी बात है लोकतंत्र की, कि लोकतंत्र में जो कमी हैं, वो तभी सुद्री जा सकती है, जब लोकतंत्र और भी अधिक लाया जाएगा, कोरोना में जिन लोगों को पहला दूसरा तीसरी बार बिमार पड़ गए अब उनको कह दिया कि तुम्हें कोई खत्रा नहीं है तो लोकतंत्र की भी खासियत क्या है कि जितना लोकतंत्र में कमिया है उसको दूर करने का कोई और तंत्र उसका एक ही तरीका है लोकतंत्र को और अधिक लाओ, गेहन्तम अर्थों में लाओ, जैसे वर्तमान में लोकतंत्र भीरतंत्र हो गया है, तो तभी सुधर सकता है जब लोकतंत्र में सभी को शिक्षा उपलब्द कराई जा सके और उसंभव केवल लोकतंत्र से ही होगा, जबर दस्ती किसी को पढ़ाया जाना लोकतं कि लोकतंत्र की सारी बुरायों को और अधिक लोकतंत्र से ही दूर किया जा सकता है, देखना, लोकतंत्र में ये खासियत होती है, लोगों द्वारा चुने गए शाशक ही सारे प्रमुक पैसले लेते हैं, पहला केरेक्टर, चुनाव लोगों के निश्पक्ष आउसर और इ रजया सुल्तान को लोगों ने पसंद करके शाशक बनाया, तो क्या कह दे कि लोगों की पसंद से चुनी गई तो लोकतंत्र आगया रजया सुल्तान के शाशनकाल में, क्योंकि विकल्प ही काते हैं, अगर चार रजया सुल्तान खड़ी होती है, फिर चुना होते, फिर उने चुना, एक विक्ति का विकल्प और उसी को चुनना है, तो ये कोई लोकतंत्र तो नहीं हो सकता, तो ये मत सोचे कि आपने लोगों ने जनता ने पसंद किया, तो लोकतंत्र आ गया, के वल जनता की पसंद तय नहीं करती लोकतंत्र को, बल्कि वहाँ विकल्प भी होन चुनाओ के समय ना हो वोट डालने में और चुनाओ से बनी सरकार सविधान द्वारा तय बुनियादी कानून और नागरीक अधिकारों को दाइरे के दाइरे में काम करते हुए काम करें तब हम मानेंगे कि वहां सच्चा लोकतंत्र है मतलब सही लोकतंत्र में चार बाते पहल निर्नय वास्तविक रूप में कोन ले जैसे इसका जीवन तुधारन ले लो पाकिस्तान में जब मुशरप अभी मृत्ति हो गई तो मुशरप ने कबजा कर लिया और वो निर्नय ले रहे थे तो पाकिस्तान क्या लोकतंत्रिक सही अर्थों में था चुनाओ लोगों के लिए निश्पक्ष अउसर मान लीजे कि तर सालों से जीत रही है चीन का उधारन ले लो एक पार्टी के लोग है तो क्या मान लिया जाए कि वहाँ लोकतंत्रिक है हमने गा भई तुमारे कहने से लोकतंत्र आता उसमें ये कैरेक्टर भी होने चाहिए चुनी जाए वो सविधान के दाइरे में रहकर काम करे तो ही लोकतंत्र है जैसे 1976 में पिचत्तर में जो आपातका लगा दिया सब कैरेक्टर थे लेकिन उसनोंने सविधान का उलंगन किया जब अपातका लगाया तो उस समय हमारे देश में सच्चा लोकतंत्र तो नहीं था फिर आते हैं अधिकार, मूल अधिकार, सविधानिक अधिकार और कानूनी अधिकारों पर ये भी बड़े इंपोर्टेन शब्द हैं देखो कई बार स्टुडेंट कन्फ्यूज हो जाते हैं हमारे सविधान की एक किताब है उस किताब में कुछ विशिष्ट पन्ने है उन पन्नों पर जो बात लिखी है केवल वही मूल अधिकार है उस विशिष्ट पन्नों पर जो ये किताब ले लिजे इसमें 20 चैप्टर है और इसमें 4 चैप्टर में जो लिखा जाए तीसरे चैप्टर में जो लिखा जाए उसको मैं कह दू कि वो मूल अधिकार है तो उस चै अक्तर के अधिकार, जैसे हमारे देश के सविधान भाग 3 में जो लिखा गया केवल वही मूल अधिकार है, बाकी मूल अधिकार नहीं है, फिर हमारे देश के सविधान में क्या और अधिकार नहीं है, जैसे 300 में, 300A में संपत्ति का अधिकार, 325 में वोट का अधिकार सविध सवेधानिक अधिकार है, मूल अधिकार, संपत्ति का अधिकार सवेधानिक है, लेकिन मूल अधिकार, मूल अधिकार की बस एक ही चैप्टर है, वो है भागतीन, उसमें जो अधिकार है, वो मूल अधिकार, बाकी कोई मूल अधिकार नहीं है, तो सवेधानिक मतलब पूरे कोई सविधान के दाइरे की बात नहीं, मनुष्य का जन्म हो जाना ही वो अधिकारों की गैरेंटी है, लेकिन उसमें भी एक शब्द आता है कानूनी अधिकार, अब समझना कानूनी अधिकार किसी देश के सरकार के द्वारा उपलब्द कराए गए अधिकार है, जैसे दीन में दिया हूआ है, कहीं भी नहीं है, पर वो अधिकार तो है, वो किसी कानून ने आपको उपलब्द कराया है, तो उसका नाम क्या कहलाएगा, कानूनी अधिकार, लेकिन सबसे बड़े अधिकार कौन से होते हैं, मानव अधिकार क्यूंकि सबसे महतव पुड़न होते एक मनुष्य जन्म के नाते, तो अगर हम बातचीत करें तो पहला शब्द समझते हैं, अधिकार किसे कहेंगे, ध्यान से सुनेंगे, अधिकार तीन चीजों के साथ आता है, ये ट्राइंगल कहीं भी पूरा हो जाएं, वो अधिकार कहलाएंगे, पहले उसमें समाज देने को तयार हो, समाज ने उसके लिए स्विकार्यता दे दी हो, जिससे नागरी का क्या होता हो, विकास होता हो, और जिसको कानूनी रूप से, कानूनी सविधान किसी भी तरीके से माननेता मिल जाएं, ऐसी तीन चीजे जहां पूरी हो जाएं, वहां कहला दिया जाएगा, अधिक मतलब अधिकार के लिए तीन चीजे हैं समाज ने माना हो कानूनी रूप से मिला हो कानूनी मतलब वो सविधान के माध्यम से कानून के माध्यम से या किसी भी तरीके से सरकार ने हां का हो सरकार उसकी गैरेंटर होनी चाहिए और वो कैसे होने चाहिए जिससे नागरीकों का व के कल्यान के लिए, वो तभी अधिकार होंगे जब उस गोली चलाने से ऐसा व्यक्ति समाप्त हो, जिसके कारण किसी दूसरे व्यक्ति या समाच का विकास रुक रहा हो, तो अधिकार तीन शर्तों के साथ आता है, समाच की सहमती, कानून की स्विकृती और विकास की ग्यारें अगर ये तीन शब्द हैं, तो कह दीजे कि वह अधिकार है, अगर वो भाग तीन में है, चैप्टर तीन में लिख दिये जाए, तो वो सीधे सुप्रीम कोट या हाई कोट में जिसके लिए हम दावा कर सकते हैं, तो वो क्या होंगे? मूल अधिकार मतलब एक छोटी सी सविधान की जग में निहित अधिकार, और सविधानिक का मतलब हो जाएगा, वो अधिकार जिनका उलेक सविधान में कही भी किया गया हो, सभी मूल अधिकार, लेकिन सभी सविधानिक अधिकार मूल अधिकार नहीं है, कानूनी अधिकार विधाई का द्वारा नियम बना कर दिये गए अधिकार, सार्वजनिक दुकान से खरीदारी का अधिकार, सभी मूल और सविधानिक अधिकार कानूनी अधिकार हैं, किन्तु सभी कानूनी अधिकार मूल अधिकार नहीं है, यहाँ एक वेन डाइग्राम और बना रहा हूं है, सबसे बड़ा होता है human rights, उससे ज्यादा बड़े कुछ नहीं होते, फिर होते हैं कानूनी, कानूनी अधिकार, फिर होते हैं समवेधानिक, और समवेधानिक में विशे chapter 3 में उपस्तित fundamental rights, तो fundamental rights, constitutional rights, law के rights और human rights, तो ये भी एक वेन डाइग्राम है अधिकारों का, नागरिक अधिकार, किसी देश के नागरिक अतवा कानूनी रूप से मान्यता प्राप्त व्यक्ति के कारण, भई आपको नागरिकता प्रमान पत्र मिलता है, वो आपको इस बात का सबूत है कि आपक और जो लोग इस देश में कई बाहर से आये हो, उनके भी कुछ अधिकार होंगे, पर वो नागरिक अधिकार नहीं, वो एक सामान्य मानव अधिकार के जैसे है, मानव अधिकार एक मानव होने के नाते प्राप्त होने वाले अधिकार, जिसमें नागरिकता, राष्ट की भो पुरी, भई कर्तव्य भी उसके साथ जुड़े हैं जैसे, आपने अपने घर में पिता जी से कहा, कि संपत्ती में मेरा भी अधिकार है, तो पिता जी ने कहा बेटा, वैसे तो पुत्र के बहुत से कर्तव्य है, क्या तुम ने वो सारे पूरे निभा दिये, तो बगेर पर्यावरन का सरक्षन करना अब कानूनी कर्तव्य भी हो गया है क्योंकि अगर आपने प्रदूशन फैलाया तो आप पर कारवाई की जा सकती है तीन चीजे आती हैं विधाई का, कार्यपाली का, न्यायपाली का लेजिसलेटिव, एक्जीकेटिव और जुडिश्रे विधाई का मतलब विधान बनाने वाले, कानून बनाने वाले, नियम बनाने वालों का ग्रुप कार्यपालिका काम करने वाले उन नियमों को लागू करने वाले उन नियमों के लिए जिम्मेदार लोग और जुडिशरी उन लोगों के कारण विधाईका के कारण कार्यपालिका के कारण जनता के साथ उनके जगडों को निप्ताने वाली संस्ता जो ये तै करेगी कि वो कही गलत तो नहीं था अब वो अलग अलग भी हो सकते और एक भी हो सकते उसको हम अब आगे समझेंगे लेकिन तीन लोग होते हैं एक समु जो क्या बनाएगा कानून एक जो उसको लागू करेगा और एक उन कानूनों के आधार पर इनके साथ भी या जनता के आपस में भी स्टिस देगा तो लेजिसलेटिव कानून निर्मान करने वाली संस्ता संसद्या विधान मंधल विधाई का द्वारा बनाएगे कानून को लागू करने वाली संस्ता जैसे मंत्री परिशत काउंसिल ओप मिनिस्टर विधाई का द्वारा निर्मित कारेपाली का द्वारा क्रियानवित कानून के अनूसार न्याय प्रदान करने वाली संस्ता जो ये बताएगी कि किसी के साथ किसी भी प्रकार की गेर जात दी ना हो या किसी के साथ अन्याय ना हो तीन संस्ताय होती जैसे बहुत सिंपल सा है, मान लेते हैं कि हमारा घर, दादा जी निर्नय लेते हैं, तो वो हो गए, निर्नय लेते हैं मतलब, वो कानून बनाते हैं, दादा जी कानून बनाते हैं, विधाई का, पिता जी उनको लागू करवाते हैं, पर कभी-कभी आप खपाओ जाते हैं कि दादाजी ऐसा क्यों कर रहे हैं, और आप गए माताजी के पास, तो माताजी बन गई, जुडी श्री, माताजी आपको समझाती है, कि वो तुमारे भले के लिए कह रहे हैं, तुम उनकी बात को मानो, और वही शादी कर लो, तो ये क्या कहलाया, जुडी श्री, तो जुडी श्री मतलब उन दोनों से नाराज व्यक्ती को संतुष्ट करेगा, कि तुम घबराओं नहीं, मैं अभी जिंदा हो, तो जुडी श्री मतलब विधाई का, और कार्य पालिका से अगर कोई नाराज हो जाए, तो उसकी शरन में जाकर अपने दुखों को दूर कर सकता है, न्याईक पुन्रावलोकन जुडी श्री रिव्यू, विधाई का द्वारा बनाये गए कानूनी, कार्य पालिका द्वारा लागू किये जाने वाले कानून की सवेधानिक वेधता, सिंपल सी बात है, जोड रहे हैं, बेसिक स्ट्रक्चर हमारे सवेधान में कही वड़नीत, ये किसकी उपज है, न्याई पालिका, सुप्रिम कोट ने ये शब्द गढ़ा है, 24 अप्रेल 1973 को ये शब्द केश्वानन भारती मामले में गढ़ा गया, अभी तक किसी को नहीं पता कि पूरा बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, और ये केवल तब पता चलेगा, जब कई हजार साल बीत जाएंगे, तब न्याई पालिका बीच बीच में बोलती जाएगी, ये भी बेसिक स्ट्रक्चर, ये भी basic structure इसको ऐसे समझो कि आपने कही पर room rent पर लिया पहले मालिक ने कहा कि तुम कुछ भी कर सकते हो पर कोशिश करना कि बड़े खिले बड़े मतलब जो किल ठोकना मत या फिर किसी भी जग गंदगी मत करना तोड़ा बूरा लगता है तो पहली बार आपको लगा मालिक ब ये basic structure है क्योंकि ये तुम्हें अधिकार नहीं है तो पहला basic structure पता चला कागच चिपकाना उलंगन है फिर मान लो कि तुमने किसी दिन कोई चार्ट लाया चिपकाया नहीं आपने क्यों लटका दिया उसे फिर कहां तुम लटका भी नहीं सकते ये basic structure का उलंगन है फिर तु उड़वा तो तुम ऐसे सेट कर बैठ गए थे, मालिक आया, ऐसे दिवार पर चिपक कर नहीं बैठ सकते, ये बेसिक स्ट्रक्चर का उलंगन है, तो बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब है कि कुछ ऐसे प्रावधान जिसको आप कभी बदल नहीं सकते, ना सविधान में संशोधन कर के, ना संसद में किसी भी प्रकार की कानून लाकर, सविधान के वो आधार भूत प्रावधान जिने विधाई का द्वारा संशोधित, अथवा, समाप्त नहीं किया जा सकता, क्यूंकि इससे सविधान की मूल भावना नस्ट हो सकती है, जैसे डेमोक्रेटिक या रीपब्ल होना, जैसे पहुत सारी बाते हैं, वो आने वाले टाइम में और भी क्लियर होगे, अब दो शब्द हैं, सम्ता और समांता, समांता पुरानी बात है, सम्ता नहीं बात है, अंग्रे जी में एक्वालिटी, एक्वीटी, देखो समांता और सम्ता का मैं बस एक चित्र दिखा इसको कहते हैं समांता और सम्ता, समांता, सिमल्यारिटी, जहां आपने तीनों को बराबरी में चीजे दे दी, लेकिन क्या इससे सभी लोग मैच देख पा रहे हैं, अभी भी दो लोग मैच देख पा रहे हैं, और एक व्यक्ती को मैच देखने का मौका नहीं मिला, लेकिन नया शब्दा आ गया है, इकुवीटी, नया शब्दा आ गया है, इकुवीटी, सम्ता, और सम्ता का मतलब होता है, जिसको ज्यादा जरूरत, उसे ज्यादा, जिसे कम जरूरत, उसे कम, और जिसे कोई जरूरत नहीं, उस पर कोई ध्यान नहीं देना, ये कहलाता है, इकवीटी, इसमें तीनों लोगों को मैच देखने का मोका मिल रहा है, तो याद रखेंगे, पुराना कंसेप्था समानता, जैसे आपके पास चार लोग थे, चार रोटिया थी, सबको एक एक दे दी, ये हो गई, समानता, आप ये येक ल dir में तीन दीन सी खाना नहीं खाया तो आप लोटिया एक देखनाकू दिखा लिया थाता, इभने आदी रोटिय कर एक नहीं कहा कि में तुम्हे िंहीं कुछ नहीं मिलने वाला, तो समानता, बस बाठ देना ही लक्षach होता है, लेकिन समता में पहले, जानकारी जुटाई जाती हैं, जिसको ज्यादा जरुवत हैं, उसे ज्यादा, जिसको कम जरुवत हैं, उसे कम, आधुनिक यूग की एक राजनितिक विचारधारा, लेकिन पूरा, समानता, समानता का सामान निर्थ एक जैसा होना या बराबर होना, सभी वेक्ति समान हो, सभी को समान किन्तु व्यवार में संभव नहीं प्रक्रती ने सभी रंग रूप आकार प्रकार शरीर बनावट बोधिक शमता इत्यादी दृष्टीकों से अलग लग बनाया अता समाज में सभी व्यक्तियों को बराबर नहीं किया जा सकता जैसे बचपन में माता जी मुझे बार-बार कह ठीक है अंतर होना बुरी बात नहीं है लेकिन अंतर के आधार पर आप नेगलेट करें किसी को ये तो बात बुरी है तो हम कहेंगे समता आधुनी क्यूक की एक राजनेतिक विचार धारा 1789 फ्रांस की क्रांती से उपजी जॉन लॉक ऐसे व्यक्तिये जिनोंने इसका व्यर करते हैं कोई विशेश अधिकार वाला वर्ग समाज में नहीं हो सभी को विकास के समान अवसर हो और यदि कोई पिछड़ा हुआ है तो उसको अत्रिक्त मदद कराई जाए इसमें एक और उधारन में आपको देना चाओगा महाभारत का एक सीन था जिसमें दोनों यूराज जो की परिक्षा हो रही थी युधिष्टिर की बी और दुरियोधन की भी तो दोनों से पूछा गया कि ब्राम्मन, शत्रिय, वेश, और शुद्र चारों ने हत्याय की हैं सजा क्या देंगे तो दुरियोधन कहते कि हम सभी को फासी की ज़दा देंगे क्यूंकि अपराद स फिर भी वो पाप करें तो वो बड़ा अपराधी है और जिसको अज्ञानता के वशत्या कर दी गई हो तो वो उतना बड़ा अपराध नहीं है तो ये हो गई सम्ता परिस्तिती के बदलने के साथ निर्णे भी बदल जाते हैं एक जैसी परिस्तिती वाले लोगों के साथ एक जैसा विवार प्रत्यक वेक्टी को अपने विकास करने का समान अउसर जाती धर्म भाशा मूलवंश लिंग इत्यादी के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं मानविय गरीमा अधिकारों की दृष्टी से सभी समान एक च तो समान है तर्क संगत न्याय संगत आधार पर राज्य द्वरा किसी वर्ग विशेश के लिए विशेश प्रयास किये जा सकते हैं जिसको हम कहेंगे सकारात्म कारवाई आरक्षन फिर हैं शक्ती प्रतक करन शक्ती प्रतक करन और शक्ती विभाजन प्रतक करन का मतलब होता जैसे तीन भाई हैं, तीनों में प्रापटी बाटी गई, तो ये हैं सेप्रेशन, प्रतक करन, पर बेटा और पुत्र में जो बाटा गया, वो कहलाएगा विभाजन, विभाजन अलग लेवल पर उतार बराबर लेवर पर लाई गई चीज को कहते हैं, शक्ती प्रतक करन, इस बहुत बड़ी और अच्छी बात कहीं दुनिया में पहली बात, बोले जब भी लोकतंत्र में आप ताना शाह लाओगे, तो आपका लोकतंत्र राजा के शाशन से भी घटिया शाशन होगा, और अगर आपको ताना शाह को मतलब लाना नहीं हैं, तो इसका एक ही तरीका है, कानून बनवाओ किसी और से, लागू किसी और से करवाओ, और न्याए किसी और से करवाओ, कभी ताना शाही का निर्मान होगा ही नहीं, तो उन्होंने का तीनों ताकते अलग लग दो, कलपना करो फिर से, मैं आपको लेकर जाओ अकबर के शाशन में, आपको सभा में मैंने चुक्चा बैठने के लिए कहा था, और अकबर ने निर्ने लिया हैं, कि आपको हम इसी समय मारने का हुक्म देते हैं, तो तुम में से किसी ने गा, महराज, इसके लिए हम सुप्रीम कोट जाएंगे, तो अ यह तो सब चीजे तुमारे पास है, तो तुम जो चाहो, वो कर लोगे, फिर वही होगा, कि मेरा वचन ही मेरा, तुमारा वचन हो सकता है, पर वो चेक करना पड़ेगा, कि वो वचन सही था कि गलत था, उसके बात तय होगा, कि वो शाशन सही है कि नहीं, तो पिर वही बात शक्ति का प्रथक्रन करेंगे, तो कोई एक व्यक्ति अपने आपको भगवान नहीं समझेगा, इसका मॉन्टेश्क्यू से पहले मैं कहता हूँ कि भारतिय, इतिहास में अगर हम जाए हमारे वेदों की और, उपनिशदों की और ज्यादा बेटर कहें, तो शक्ति प्रथक्रन का सिध्धान मिलता है, हमारे तीन भगवान, एक है जन्म देने वाले, और इजिन, ब्रह्मा, पालन पोशन, और संहारक मतलब न्याय करने वाले, कि अब समय आ गया, ये कुछ ठीक पड़ नहीं रहा है, इसको उठा लेते हैं, तो वो कहलाएंगे तमभारक, तो तानून बनाने वाले, लौ बनाने वाले, ब्रह्मा, लागू करवाने वाले, विश्नुक, और न्याय करने वाले, शेव, तो ये शक्ति प्रथक्रन हमारे देश में बहुत पुराना है, शक्तियों का विभाजन, जब अलग अलग चीजों के बीच में हमें मिले, जैसे कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार, और पंचायत, तो जब अलग अलग लेवल की सरकार में शक्ति का बटवारा हो, तो उसको कहते डिवीजन ओप पावर, तुलनात्मक रुप से केंद्र सबसे अधिक, जब आलग लग होना शक्ति प्रथक करन, जैसे विदाईका, कारेपालिका और न्याएपालिका बीच, शक्तियों का शैतिच बटवारा, इसको शैतिच बटवारा कहते हैं, और यह जो बहते हैं, उदुआधर बटवारा कहते हैं, Center, State and Local Level, शक्ती सन्तूलन किसी भी एक उकाई को ज्यादा मजबूत न होने देना, जैसे हम कई बार देखते हैं कि कई बार संसत बहुत शक्तिशाली बनने की कोशिश करती हैं, कई बार मंत्री मंदल अपने आपको शक्तिशाली बनने की कोशिश करता हैं या कई बार न्यायप चार प्रकार की विवस्ता एकात्मक, संगात्मक, फेडरल और यूनियन, वैसे तो union और फेडरल दो ही शब्द होते हैं, एकात्मक विवस्ता पर बात करते हैं पहले, शान तो होकर रहे हैं और फिर से बीच में कैसे उठ रहे हैं अभी ध्यान से सुनते चलेंगे, अब हमें शब्द थोड़े समझने हैं, ये बहुत ही टिपिकल वर्ड कहलाते हैं, पहले आते हैं एकात्मक व्यवस्ता, इसे नॉर्मल पहले परिवार के साथ मैं जोड़कर दिखा रहा हूँ, मान के चलो एक परिवार हैं, जहां पर माता पिता और उनके बच्चे रहते हैं, इसे कहत अब एक ही व्यक्ति केंद्र बिंदू के रूप में निर्नय लेने वाला होगा, ठीक है? दूसरा परिवार जोइन फैमेली है, जोइन फैमेली में क्या है, कि मान लेते हैं कि दादा दादी उनके चार बेटे हैं, सब लोग एक साथ रहते हैं, और दादा दादी इतने संप अधिकार है, कुछ करते ही नहीं, अब चारो बेटों पर दादा ने नियम लगा दिया, कि मेरी प्रॉपटी और सारी चीजे केवल तभी मिलेगी, कि जब तक मैं जीवित हूँ, तब तक किसी को परिवार से अलग होने का अधिकार नहीं है, मतलब परिवार से अलग होने का जा नहीं सकते हो, फिर तीसरा परिवार हैं, दादा दादी हैं, कई सारे उनके बेटे हैं, एक बेटा डॉक्टर है, एक बेटा इंजिनेर है, एक विधायक है, एक सांसद है, बेटे भी पहुती संपन्न है, यहां बेटे अपनी मर्जी से एक साथ रहते हैं, प्रेम है उन ऐकल परिवार होते हैं असाय केंद्र में नहीं अत्वाँ राजसंग की हिकाय या केंद्र के निर्देशों के अनूसार अपना दाईत्वका निर्वन करें 70 बोटन आपको लगता है कि भूटन में करे हुएं क्योंकि वही अपने आप में छोटा सा देश है और कितने राज्य बना पाएगा तो वहां पर एक सरकारी जो निड़ना है वही सारे देश में लागू हो जाता है तो अम उसे कहते ही जनरली की वह कैसा सिस्टम है यूनिट्रे संगात्मक विवस्ता केंद्र राज्य के मध्य दो रसरकारे हो गई एक केंद्र सरकार हो गई एक राज्य सरकार हो गई सात्वी अनुसुची सविधान में बटवारा किया गया है कि वो क्या करेंगे और ये क्या करेंगे तो हम इसको कहेंगे कि वो एक संगात्मक विवस्ता ह वो union भी type की हो सकती और federal भी, संग का मतलब joint family और एकात्मक का मतलब वा nuclear family, एकल परिवा, पर joint family दो type की, पहली union जिसमें अलग होने का अधिकार नहीं है, संग राज्य के बीच किसी समझोते का परिणाम नहीं, और राज्यो को संग से अलग होने का अधिकार नहीं, संग राज और इसका उधारन भारत, तो भारत भी जॉइन फेमेली है, अमेरिका भी जॉइन फेमेली है, लेकिन हमारी जॉइन फेमेली का नाम यूनियन है, अमेरिका की जॉइन फेमेली का नाम फेडरल है, पर तीसरा ओर होता है, एकल परिवार जहां जॉइन फेमेली है ही नहीं, तो रहां कोई अलग वाली बातचीत हो ही नहीं सकते, एकात्मक विवस्ता युनिटरी सिस्टम में क्या चीजे होती, इसको नोट करेंगे, बड़ा इंपोर्टेन है, क्योंकि पूछा जाता है, कि कोई जगह पर एकात्मक विवस्ता इसके क्या प्रमान है, पहला, केंद्र ही इक लोती शक्ती का आधार होगा, सविधान एक ही प्रकार का होगा, नागरिक्ता एक ही प्रकार की होगी, एकी कृत न्याय पाली का होगी, यह टा देना भी, राष्टपती द्वारा राज्यपाल की नियुक्ती, उच्य सदन में राज्यो का असमान प्रतिनिधित्व, केंद् प्रकार की संघिय विवस्ता। या यूनियन प्रकार का संघिय सिस्टम। होगा पावर्फुल सेंटर होगा शिंगल कॉंसित्यूशन होगा। सिंगल सितिजनश्टिछिप होगी। इंटीग्रेटेड जुडिश्रिय होगी। गवर्नर का अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करेगा और जो अपर हाउस होता है राज्य सभा, उस राज्य सभा में सभी राज्यों का समान प्रतिनिदित्व नहीं बलकि बड़े राज्यों का ज्यादा प्रतिनिदित्व और छोटे राज्यों का कम प्रतिनिदित्व होगा वो भले ही हो सकता है लेकिना समान प्रतिनिधित्व रहेगा जैसे अमेरिका है पचास राज्य सव लोग राज्य महत्वपुर्ण है क्योंकि राज्यों से मिलकर बनती है इकाई हर इकाई का बराबर प्रतिनिधित्व होना समानता का प्रमान है आप अगर किसी राज्य को बड़ा और छोटा बना रहे हैं उससे उनका महत्व कम और ज्यादा नहीं हो जाता केंद्र पर राज्य की निर्भरता पूरी तरह से रहेगी एकात्मक विवस्ता के लक्षण चवता इसले अटाए क्योंकि थोड़ा समझ में नहीं आपाएगा भी टर्मिनलोजी चल रही है थोड़ा आगे ओर क्लियर होगा ठीक है संगात्मक विवस्ता सविधान की सर्वोच्चता ये बहुत इंपोर्टेन है ध्यान से समझेंगे ब्रिटेन में भी लोकतंत्र है अमेरिका में भी लोकतंत्र है और भारत में भी लोकतंत्र है लेकिन ब्रिटेन में सविधान की सर्वोच्चता नहीं है क्योंकि वास्तविक रूप में ब्रिटेन में संघिय व्यवस्ता है ही नहीं, ब्रिटेन एक तरीके से एकात्मक व्यवस्ता है, लेकिन अमेरिका में भी सर्वोच्य सविधान है, भारत में भी सर्वोच्य सविधान है, क्योंकि हम एक तरीके से फेडरल सिस्टम के अंतरगत आते हैं लिखित सविधान का हुना सविधान का कठोर कठोरता का अभिप्राय उसे बदलना आसान न हो कठोरता का मतलब है बदलना आसान न हो शक्तियों का इसपस्ट विभाजन मिलेगा न्याय पाली का भी शक्ति शाली रहेगी सर्वोच्यता नहीं रहेगी न्याय पाली का की जगष स्वतंत्र न्याय पाली का, स्वतंत्र और शक्ति शाली, शक्ति शाली, मतलब वो इतनी कम्जोर नहीं है कि संसद उसे बताए कि उसे क्या करना है, ड्वी सदनीय विधाई का बाइकेमरल, बाइकेमरल का मतलब हुआ लोग सभा और राज्यसभा, अब आप कहेंगे क सर, ब्रिटेन में भी लोक सभा और राज्य सभा है, ब्रिटेन में भी अपर और लोर हाउस है, लेकिन ब्रिटेन का अपर हाउस चुना हुआ नहीं है, वो राज्यों का प्रतिनिदित्व नहीं करता, वो तो अमीर लोगों का, कुलीन वर्ग का, राजा के रिष्टेदारों क सदन हैं, उसमें कभी चुनेवे लोग नहीं होते हैं, तब राजा के तरफ से जन्मजात के रूप में भेजे जाने वाले लोग होते हैं, खिक हैं? तो यह संगात्मक विवस्ता की बातचित हैं, अब भारत में कई बार आरोप लगाये जाते हैं, बारत में तो दोनों ही हैं, तो हम क्या कहेंगे? हमारी नई विवस्ता, हम थोड़े से अलग है, अलग होना बुरा नहीं है, विशिष्ट है, बहुत अपने आप में उनिक है, हम शुद्ध रूप से हैं, संग एकात्मक भी नहीं हैं, और हम शुद्ध रूप से पैड्रल भी नहीं हैं, और ऐसा कोई जरूरी तोड़ी शुद्धता होना ही जरूरी तोड़ी है, जरूरी है देश की विवस्ता ऐसी हो, और रियल में हमें खुश होना चाहिए, कि हमारे सविधान निर्माताओं ने किसी की कौपी नहीं की, कि चलो हम भी संग बन जाते हैं, हम किसी तरीके से युनिट्री बन बलकि उन्हें कहा देखो हमारे देश में डाइवर्सीटी है जो दुनिया में कहीं नहीं है, देखो हम लोग गरीबी बेरोजगारी के समय अपना देश बना रहे हैं, हमारा देश तब बन रहा है जब उसको विभाजन जैसी पीडा मिली हो, तकलीप मिली हो, तो हमारे कि निर्माता कितने बुद्ध जीवी होंगे, कि इतनी प्रतिकूल परिस्तिती में उन्होंने ऐसा सविधान बनाया, जो इस देश को इन पिचत्तर वडशों में न केवल मस्बूत बना के रखा, भलकि विकास के बेहतरीन अउसर भी देता गया, हमारे लिए बड़े गवर के भी हैं, और कुछ कैरेक्टर हमारे पास संगात्मक के भी है, संगात्मक रूप में हम लोग एकात्मक लक्षनों को लेकर आये हैं, उसका सबसे बड़ा प्रमान है कि जो संगात्मक विवस्ता होती है, उसका आइडियल रूप होता है कि जहां केंद्र और राज्य पाकत रखते हैं, लेकिन हमारे देश में केंद्र का पलडा हमेशा ही भारी है, उसका बड़ा कारण है हमारे देश की विविदता, हमारे देश के चलेंजेस, ऐसे चलेंजेस में देश के तूटने की संभावनाएं ज्यादा होती है, और उसको बांधनी के लिए हम लोगों केंद्र को इतना मजबूत बना दिया कि कभी भी हमारी हिकाईया अलग होने का सोचे भी ना पिचत्तर वडशों में हमारा देश इतनी विवित्ता के साथ एक हो गया ये पूरी दुनिया के लिए अच्चमतकार से बड़ा और कुछ भी नहीं है देखो अमेरिका का एक होना ए एक नहीं ही घटना है जो कि दुनिया के लिए खुद अचरच करने वाला है भारती राज्य विवस्ता में निम्नलिकित में से कोन सी अनिवार्य विशेष्ता है जो ये धड़शाती है कि उसका जो फॉर्म है वो फेडरल है स्वारी और संगी है मतलब ज्वाइन फेमेली है यह किन बातों से प्रूफ होता है तो सबसे पहले आते हैं जुसको हम हटा सकते हैं गो मूल अधिकारों का न्यायालय द्वारा प्रवर्ती निय वो तो हमारे लोकतंत्र की ग्यारेंटी की बात है केंद्रिय मंत्री मंडल में शेत्रिय पार्टियों के, देखो शेत्र का अगर रीप्रेजेंटेशन तो बात समझ में आती, पर शेत्रिय पार्टियों का निर्वाचन पहले प्रतिनिधित वह नहीं था, पहली बार सरकार बनी, तब रिजनल पार्टिया तो थी नहीं, तो क्य elected representative from constituent units, यह हो सकता है, संग की विधाई का मतलब, संसद, संसद मतलब, लोकसभा राज्यसभा, उसकी इकाई में निर्वाचित प्रतिनिधी कहां कहां के है, अलग-अलग जगह के जो हमारी जगह से आये है, बट उसने का है, constituent units, और पहला है न्याय पालिका की स्वतंत्रता सुरक्षित, अब देखो दोनों सही है, पर दोनों में कोई एक चुन्ना है, यूपी असी में ये कई बार ऐसा होगा, कि हमें केवल एक ही चुन्ना हो, जबकि कई बार तो दोनों सही हो सकते, पर मुझे एक बात बताओ, संगात्मक व्यवस्ता के होने के लिए ज़्यादा जरूरी केवल चुनकर आजाना है कि ये गैरेंटी है कि अगर संग ने कुछ भी बदमाशी की और तुमारी शक्ती छिनने की कोशिश की तो कोई बचाने आएगा, और संग ये व्यवस्ता को कायम करेगा, ये ज़्यादा important है, मतलब, आंसर होना चाहिए, न्याय पालिका का स्वतंत्र होना, क्योंकि अगर न्याय पालिका स्वतंत्र नहीं है, तो कभी न कभी कोई केंद्र सरकार क्या कड़ सकती है, राज्य के पूरे अधिकार, और संग्य व्यवस्ता को किस में बदल सकती है, बेसिक के नाम पर संग्य व्यवस्ता की स्थापना किसने की, स्वतंत्र न्याय पालिकाने, अगर वो स्वतंत्र नहीं होती, तो गैरेंटी, इसलिए आंसर आना चाहिए, केवल और केवल, अब मुझे नहीं बता, UPS ने क्या दिया है, देख लेना, बट यह आना चाहिए, इसमें, कॉपरेटिव संगवाद, अब यह नया शब्द क्या है, इसे तोड़ा प्रेक्टिकल समझते हैं, मान लेते हैं कि घर में ज्वाइन फेमेली हैं, दादा दादी भी हैं, और उनके पुत्र और, मतलब उनकी पत्नियां बहुए भी हैं, और बहुत जगड़े चलते हैं, तो फिर एक तीसरा व्यक्ति आया, उसने का मुझे बताओ जगड़ा किस बात का हैं, तो दादी नहीं कहा कि मैंने आज पोते से कहा कि लाल रंकी शर्ट पहनो, बहुरानी कह रही है कि नहीं उसे लाल अच्छा नहीं दिखता हैं, सफेद पहनेगा, तो हमने दोनों से कहा भई कोई भी शर्ट पहना रहे हो, उसे पूछो, उसे कोन सा शर्ट पहनना है, तो अब दोनों मिलकर उसे पूछने लगे, कि बेटा तुमें क्या पहनना है, बेटे ने का मुझे पीला पहनना है, दोनों खुशी-खुशी पीला पहनने लगे, तो इसको कहेंगे, सहयोगी पर आरोप लगाए और कहें कि तुम सविधान के अनुरूप नहीं चल रहे हो तो उनके जगडे को खत्म करने का मतलब है सहयोगी संगवाद उन दोनों से कहो तुम्हें कोई पर्मनेंट सीट नहीं मिली है इसलिए दोनों लोग एक दूसरे के साथ मिलकर मदद करो और नागर को का ज्यादा से ज्यादा कल्यान करो तो जब केंद्रो राज्य की काया एक दूसरे की विरोधिना होकर एक दूसरे का सयोग करके नागरिक कल्यान प्रेरित करती तो इसको नाम दिया जाता है सहयोगी संगवाद ए एच बीर्च ने प्रतिपादित किया था फेरलिजम अथक रूप से कार्य न करते हुए, एक दूसरे के सहयोगी और पूरक के रूप में, इसे सिंपल सा मैं बताओ, प्रेक्टिकली, सास बहु दोनों मिलकर घर की जिम्मेदारिया बेहतर निभाए, तो आप ऐसे घर को कहेंगे कि वो क्या है, सहयोगी संगवाद का घर है, अब सब चीजे पढ़ने के लिए है, विभाद के बाद उपयोग मत करना, तो आप कोगे कि सर आप तो सायोगी संगवाद हमें बोल बैठे, बाद में हमें पता चला कि उसमें पिटाई भी हो जाती है, तो सायोगी संगवाद केवल एक स्यधान्तिक विचार है, जो संभव होना बहुत ही मुश्किल होता है, केंद्र और राज्य के बीच में सयोग होगा, विशेश परिस्तिती में केंद्र निरनायक भूमी का, राज्यों के लिए पैसे उपलब्द कराएगा, और केंद्र और राज्य के बीच में कोई भी जगडा हो, तो कोई वहाँ पर ऐसी संस्ता ह केंद्र श्ब्द का मतलब होता है किसी व॰त्त का बिंदु जो मध्यका है, लेकिन संग का मतलब होता है पूरा बुरत जिसमें बिंदु भी आगया, और पूरी उसकी सारे शेट्र भी, तो कई बार हम बोल देते हैं केंद्र सरकार, लेकिन हमारे देश के सविधान में कही भी केंद्र सरकार नहीं, बलकि शब्द क्या यूज किया हैं, और संग सरकार का मतलब फिर केवल संग नहीं, दिल्ली की सरकार नहीं, दिल्ली के साथ साथ पूरे देश की सरकार हैं, केंद् पुत्र केंद्र सरकार, बड़ा भाई और छोटा भाई, संग सरकार, केंद्र एक वरत्य के मद्धे में बिंदू को इंगित करता है, जबकि संग संपूर्न वरत्य को, तो पहला पाठ या खत्म होता है, जिसका नाम था टर्मीनो लौजी, मुझे उम्मीद है कि शब्द समझ में आ गए होंगे, लिकिन एक शब्द रह गया, जिसको मैं समझाना चाहूगा, देखो, एक शब्द होता है री पबलिक, गनतंत्र, और एक शब्द होता है लोकतंत्र, लोकतंत्र में बहुमत की बात आती है, लोकतंत्र में एक पसंदीदा सरकार की बात आती है, और लोकत गंतंत्र में डेमोक्रेसी में जनता के लिए शाशन होता है और ये मुख्य रूप से ब्रिटेन की देन है लेकिन रीपबलिक गंतंत्र में बहुमत का अवहेलना बहुमत का उलंगन भी हो सकता है अल्पमत की भी स्विकृती हो सकती है गंतंत्र में पसंदीदा नहीं जरूरी क्या है, अनिवार ये क्या है, और यहां पर केवल जनता ही अंतिम नहीं होती है, बलकि सविधान ज्यादा इंपॉर्टेन होता है, और यह concept है American, देखो हमारा देश गनतांत्रिक लोकतांत्रिक है, हम ये कहते हैं, क्योंकि हमारे देश में दोनों लक्षन है, पर थोड़ा आधारन मतलब ये होता है कि जहां जो प्रमुक रहेगा वो वन्ष के आधार पर या जन्म के आधार पड़ता है नहीं होगा बलकि वह चुना जाता है लेकिन वास्तवी गंतंत्र का मतलब होता है कि जहां पर निर्नय इसलिए नहीं लिये गए कि बहुमत ने कह दिया बलकि इ तारे निर्ने उनके पिता के वचन को पूरा करने के लिए वनवास के लिए जाते हैं और माता पुना उनसे कहते हैं कि आप वापिस आईए पूरा बहुमत एक तरफ कह रहा है कि आप लोटी है पर भगवान राम ने निर्ने क्या लिया कि अब हम लोटने वाले नहीं हैं क्यो कोई और होता तो लोकतंत्र के नाम पर वापिस आ जाता और पोल देता हम तो जोला उठा के कभी भी चले जाएंगे। कि बार कुछ कठोर निर्ने भी लेने पड़ते जा बहुमत स्विकार नहीं करता लेकिन वो जरूरी होता है तो बहुमत की जरुवत नहीं बलकि जरुवत की आवश्यक्ता होती है और वहां पर सविधान सर्वोच्य होगा बहुमत सर्वोच्य नहीं ब्रिटेन में सर्वोच् बहुमत मतलब पंसद, इसलिए बृतेन क्या है? लोकतांत्रिक, यह कुछ नहीं है, मैं बता दे रहा हूँ, जैसे अमेरिका आजाद किस से हुआ था? बृतेन से, बृतेन से जब आजाद हुआ तो वो बृतेन सिस्टम तो लाना चाहता था, लेकिन वो यह दुनिया को दिख सविधान लिख रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हम लोकतांत्र वाला सविधान नहीं लिखेंगे, हम गनतांत्र वाला सविधान लिखेंगे, और हम एक ऐसा सविधान लिखेंगे, जहां जो ज़रूरी होगा वो निर्ने लिए जाएंगे, और अल्पमत की भी अवहेलना नही की जाएगे बले ही बहुमत कुछ भी कहे जो जरूरी है वही होगा और हमारे यहाँ पर जन्म के आधार पर मुख्या नहीं रहेगा बलकि चुना जाएगा तो अमेरिकन si best criticism real में क्या है gandrantranteilig system है, और British Air system Real में क्या है हम लोग the don't know है,ெarann हमलोogo है, हम विशिस्त हाय हम ने फिर हगे यहां पर एछा कि nombreux तुम सब रगह संगीध हम एकात्मक भी होर, Anghiya भी हम गन तांत्रिक भी होर, लोग하겠습니다 भी उधर एक ओर दोनों चीज थी, हम एकल संगनी, एक ओर था उपर, हमारा समाजवाद भी और पुंजीवाद भी, दोनों चीजे, हम लोग विवित्ता को लेकर चल रहें सविधान में, सब आ जाओ, जितना हो सकता है, क्योंकि जैसे तैसे सही, इतने बड़े अलग लोगों को एक साथ चलान बहुत बड़ी बात है, इसलिए ये शब्द थोड़ा समझनाना जरूरी था, अब आते हैं हम एतिहासिक प्रिष्ट भूमी पर, तो पहले थोड़ी पिक्चर बनाते हैं, कि ये चल क्या रहा है, देखो हमारे देश में लगभग सोलवी सदी से, पहले तो एक गंदा विक् ही चल रही थी, मुझे लगता है कि शायद बाद में आता तो भी उतनी तकलीप नहीं होती, तो ये महोदय 1498 में धूनने आया, उसमें भी हमारा जो व्यापारी था, गुजरात का, उसने अब्दुलमजीद ने मदद कर दी, कि मैं ले जाता हो, अब्दुलमजीद से मैं मि आता है और वासको डिगामा के बाद फिर पूर्तगाली भारत में लगातार आने शुरू होते हैं, लेकिन पिचर में ट्विस्टव आता है जब 1602 में पहली बार इस्ट इंडिया कमपनी या उनका कोई प्रतिनिधी आना शुरू होता है, पहले तो ये सोच कर आते हैं कि हम अब थोड़ी कहानी समझना, यहां बस हमें इतना यह समझना है कि कोई कमपनी ये छोटे से देश की छोटी सी कमपनी इतने बड़े देश में जब आ रही है तो ये सोच कर नहीं आ रही है कि हम यहां शाशन करेंगे, वो विचारी इतनी डरी सहमी है कि वो सोच कर आ रही है थोड़ा बहुत मोका मिल जाएक पैसा कमाल लेंगे लेकिन पता चला अंदर जाकर कि ये लोग तो एक दूसरे से लड़ रहे हैं हमें तो बाहर से लगा था दूर के ढोल सुवाने हैं हमें लगा कि अंदर में तो कोई भयानक शक्तिशाली समराठ होगा जो सब को बताएगा क कि देखो मैं अभी जिन्दा हूँ लेकिन समराठ तो कोई ताकतवर ही नहीं या अपस में लड़ रहे हैं फिर इनों ने किसी एक छोटे से राजा के परिवार में जाकर कुछ भढ़काया मतलब एक दूसरे के खिलाप और किसी तरी से इस शेत्र को अपने कबजे में कर लि और यहां की सेना भी इनको मिल गई और धीमे धीमे इनों ने बहुत सारे शेत्र को अब अपने कबजे में कर लिया अब जब यह कमपनी इतनी शक्तिशाली हो गई तो यहां का जो समराठ और यहां की जो सरकार हैं उसको तो लगने लगा कि इतना बड़ा भूभाग इस छो इनों ने उस कमपनी के ऊपर कुछ नियम लगाने की शुरुवात की उसको मौका कैसे मिला 1771 में कमपनी की माली हालत बहुत खराब हुए तो उसने का अब ही हमें करजा चाहिए और उनको पता था कि उनको लोन देने की ताकत केवल संसद में हैं संसद से रिक्वेस्ट की सं संसद ने का हम तुमें करजातों देंगे लेकिन हमारे नियमों के अनुसार ही तुम भारत में सारे काम करोगे इसलिए जो पहले कानून आएंगे कुछ वडशो तक उसका नाम रखा जाएगा रेगुलेटिंग रेगुलेटिंग इसलिए क्योंकि कमपनी के कार्यों को और भारत में कमपनी की शाष्न व्यवस्ता को रेगुलेट किया जाएगा तो इसका नाम रखा जाएगा रेगुलेटिंग आक्ट लेकिन जब 1858 की घडी आएगी क्योंकि 1857 में पुन्ह वह कमपनी विजई हासिल करेगी लेकिन इस बार कमपनी की विजय को वो सरकार कहेगी कि तुम अब निकलो यहां से और तुम अपना अपना व्यापार करो, बाकि अब यह पूरी विवस्ताद, यह पूरा शेत्र अब मैं चलाओगा, मतलब यह संसद अब यहां पूरा नियंत्रन करेगी, तो फिर वो भारत अ अधिनियम के नाम से शुरुवात करना प्रारंभ करेगी, तो रेगुलेटिंग एक्ट आएंगे, बीच में चार्टर, चार्टर का मतलब होता है, जिसे चार्टर प्लेन मतलब किरायका, तो चार्टर एक्ट का मतलब है कि आपको कुछ समय के लिए वो शेत्र पर अधिकार का हम मतलब कानून लागू करने के अधिकार देते हैं, तो पहले आएंगे रेगुलेटिंग, फिर आएंगे चार्टर, और फिर आएंगे भारत शाषन अधिनियम, तो रेगुलेटिंग मतलब कमपनी पर ज्यादा फोकस, चार्टर का मतलब है शेत्र पर ज्यादा फोकस, और भारत शाशन का मतलब है कि कम्पनी सब तो मढ़ जाओ, अब डाइरेक्ली मैं देखूगा कि शेत्र को कैसे चलाना है, तो हमारे सामने बहुत सारे कानून है, हमें उन सभी कानूनों का वर्णन करना है, पर लेक बेग्राउंड देख लेते हैं। महारानी एलिजाबेत ने 15 वर्ष के लिए व्यापारिक अनूमती दी, इसका मतलब महारानी ने उनकी कम्पनी को यह आश्वासन दिया, कि हम अपने देश की किसी दूसरी कम्पनी को वहाँ पर नहीं भेजेंगे। लेकिन मैं तुम्हें आश्वास्त करती हूँ कि कोई दूसरी कम्पनी ब्रिटेन की तुम्हारे लिए कॉम्पीटिशन खड़ा नहीं करेगे। और कितने साल की गैरेंटी? 15 साथ, बाद में उसको अनलिमिटेट करेंगे और फिर बाद में चीजे बदलेगे। बंगाल बिहार उडिसा की दीवानी ये कम्पनी जो है पहले बंगाल बिहार उडिसा में टेक्स वसूल करने का अधिकार प्राप्त कर लेती है। और टेक्स मतलब पैसा वो भी ऐसी जगह से जो सकसे संपन्न हो। फिर 1773 का यहां आना शुरू होगा रेगुलेटिंग एक्ट। 1833 में जो वादा किया था कि कोई दूसरी कम्पनी नहीं आएगी वो 1833 में पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाता है। और काते कि अब जितनी कम्पनियां हमारे देश की वो सब आएगी व्यापार करने के लिए। 1858 में फिर भारत सरकार अधिनियम, 1885 में कॉंग्रेस की स्थापना होती है। 1934 में पहली बार एक विचारक व्यक्त करता है कि जमीन के लिए कानून बनाने का अधिकार और सविधान लिखने का अधिकार इस जमीन के लोगों का है। विदेशी लोगों का नहीं, 1946 में सविधान सभा का गठन और 26 जन्वरी 1950 को सविधान लागो, 26 नवंबर 1949 को सविधान तयार, तो 1946 से 1949 दो वर्ष 11 महिने और 18 दिन में, दो वर्ष 11 महिने और 18 दिन मतलब 3 साल 12 ही दिन बचे हुए एक तरीके से, तो हम कहेंगे कि फाइनल सभिधान बनता है। तो हमें शाशन को तीन दो भागों में पढ़ना है, पहला हम पढ़ेंगे कमपनी का शाशन, ऐसा वर्ष क्यों कहेंगे हम लोग, क्योंकि रियल में 1773 से लेकर 1858 तक कमपनी ही निर्नय हो लेती हैं, और उसी को वहां से भेजे गए आदेशों का पालन करने का दाहित्वर द किया जाता हैं, लेकिन 1858 से लेकर 1947 तक प्रत्यक्ष रूप से ब्रिटेन की संसद हमारे देश का निर्नय लेती हैं, इसलिए उसे कमपनी का शाशन नहीं, ताज का शाशन, क्राउन का शाशन कहेंगे, जिसमें हम भारत सरकार के अलग-अलग अधिनियम पढ़ते जाएंगे और अंतिम अधिनियम होगा 1947 का, मतलब मोटे तोर पर कहें, तो 73, 81, 84, 1813, 1833 पर, 73, 81, 84, 13, 33 और 53 के कानून पढ़ने हैं, इधर 58, 61, 92, 99, 1999, 1935 और 1947 ये पूरी कहानी हमें बताएगी, कि रियल में इन कानूनों ने ही हमें ये ट्रेन किया सिखाया, कि कैसे कानून के माध्यम से शाशन चलाया जाता है, तो हमें क्या पढ़ना है रियल में, हम ये पढ़ना चा रहे हैं, कि उन लोगों ने जो कानून बनाएं, उसमें क्या-क्या बाते थी, उसके क्या-क्या मतलब थे, और उसके कारण हमारे देश में क्या-क्या बदलाव आये, देखो भई, आप इमेजिन करो कि 1773 में एक लिखित कागच कमपनी के पास आया, उसके पहले तो हमारे देश में जो राजा कहता था, वही अंतिम मान लिया जाता था, लेकिन हमें पहली बार पता चला कि राजा कहे वही अंतिम नहीं, कुछ लिखकर भी भीजा जा सकता है, और 1773 में क्योंकि बृटेन में अल्रेडी सुप्रीम कोड जैसा न्यायले अलग बन चुका था, तो बृटेन का पहला कानून क्या कहेगा, कि भई तुम वहाँ पर हमारे दियो नागरीक हैं, उनको तो न्याय दोगे की नहीं, कि तुम अपने रूप में कुछ भी कर लोग तो वो कहेंगे कि पहले तो उस देश में बृटीशर्स के लिए या हमारे नागरीकों के लिए, मतलब बृटेन के नागरीकों के लिए एक न्याय पालिका की स्थापना करोगे, अब समझ ना, 1771 में कमपनी ने लोन की अर्जी इसलिए दायर की, क्योंकि कमपनी की माली हालत खराब थे, उसका जवाब आया क्यूँ, क्योंकि कमपनी के जो करमचारी थे, वो दोहरी भूमी कामे थे, एक तो कमपनी के लिए काम करते थे, और शाम के समय अपने लिए भी कुछ खरिदार करके लौटे थे और फिर देश में बेचते थे यह ऐसी बात है कि सरकारी डॉक्तर जो कि दिन के समय सरकारी अस्पताल में है और शाम के समय अपना प्राइवेट क्लिनिक चला रहा है तो पता चला कि अस्पताल में वो ज्यादा ध्यान देता नहीं बलकि बोलता है कि शाम को म मेरे क्लिनिक में ज्यादा फीस नहीं लोंगा, दोसों में काम हो जाएगा, तो कमपनी का जो करमचारी वो भी यही बदमाशी कर रहा था, कमपनी के लिए काम कम, और जैसी चीज अच्छी मिले, तो कहें मैं शाम को आऊगा, ये पैक करके रखना में थोड़े पैसे दूंगा और वो सामान खरीद लोगा, तो कमपनी को घटिया सामान मिलता था, और वो कमपनी का जो करमचारी इस्टेंडिया का था, वो अच्छा माल लेकर मुनाफ़ा कमाता था, तो संसद ने कहा कि भी सबसे पहली चीज क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहली चीज ये करेंगे कि इन वह वह देश जो हमारे से लगबग 6-7,000 किलोमीटर दूर है और वह हमारे बारे में कुछ जानता नहीं फिर भी हमारे लिए कानून बना रहा है तो गलतिया होने की तो गैरेंटी है संभावना नहीं है गैरेंटी है पर वह गलतिया माप कर दी जाएगी केवल क्यूं क्यूंक को यहां के जो वेध हैं सारी चीजों को पढ़ने के लिए कहेगा देखो इसको ऐसे समझो एक चोटी सी और कहानी इसे ऐसे समझना मेरी बात वर्तमान में कि मान लेते अफरीका का कोई एक देश है और मैंने आप लोगों से कहा कि जाओ वहां पर व्यापार करने के बहुत वहां सोने की खदानी बहुत मिल रही है तो तुम लोग अपना कुछ जहाज लेकर 12 लोग गए और वहां पता चला कि एक जो ओनर है जो खदान का जो मालिक है वो बिलकुल दूसरे खदान के मालिक से जगडा करता है तो तुमने किसी एक ओनर से का कि मैं अगर दूसरे को न मालिक था उसको भी निप्टा डाला अब खदान और शेत्र पूरा तुमारे कबजे में मुझे पता चला कि मेरा स्टूडेंट बहुत अमीर हो रहा है मैंने संपर किया सरकार से कि यह कोई ठीक नहीं है यह हमारे देश को जटका दे सकता है तो सरकार ने कहा कि अब उस कंप फिर दीमे दीमे पता चला कि वहां बहुत सी खदाने हैं तो मोदी जी कहेंगे कि ठीक है अब दीमे दीमे वो सारा खदान का सोना तुम हमें लाकर दोगे और हम तुमें सेलरी देते रहेंगे तो इस तरीके से उस पर फाइनली कबजा हो जाएगा लेकिन वहां जब मानलो म मोदी जी ने कोई कानून लागू किया तो वहां के लोग भड़क फिर तुमने मेसेज किया कि यहां के लोग थोड़े से अलग है सठके हुए है वो कभी भी कुछ भी कर लेते तो मोदी जी ने का पहले पढ़ो उनका स्टड़ी करो उनका सामाजिग स्ट्रक्चर पढ़ो क क्या की जो को वो मानते हैं, फिर तुमने वहां के study कर ली और अब तुम्हें जान लिया कि हाँ, अब मैं समझ गया कि इनका समाज चलता कैसे हैं और इनको कैसे चलाया जा सकता है, तो 1773 के बाद लगबग 1813 तक ये पूरे लोग Britishers के बहुत अच्छे अच्छे जानकार हमारे देश के समाज का क्या करने आएंगे? अध्यन, उसमें वो खर्चा भी करेंगे, अध्यन करना है तो खर्चा भी करना पड़ेगा, भाशा भी सीखेंगे और हमें पता चलेगा कि वो वेद पढ़ रहे हैं, वो वेद इसले नहीं पढ़ रहे हैं, कि उनको वेद का ज्ञान बलकि वो इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि वो हमें समझ सके और फिर अपने लिए ऐसे कानून बनाए कि हम भी उनके कंट्रोल में आ सके. क्या चीजे समझ में आ रही हैं? तो उनके अकॉर्डिंग वो सारे लॉजिक लगाते चलेंगे. अब आते हैं सबसे पहला कानून जो हमारे देश में लिखित रूप में आया वो कोई ओर नहीं. 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट था. क्यूँ रेगुलेटिंग वर्ड? क्यूंकि कमपनी को रेगुलेट करेगा. कमपनी के करमचारियों से कहेगा तुम ये नहीं करोगे, वो न जिलना न पड़े. दूसरा, किसी भी प्रकार के नीजी व्यापार की अनुमती नहीं. क्योंकि कमपनी के हालत खराब होने का बड़ा कारण यही रहा. तीसरा, वहां के लोगों ने कहा कि देखो भी कमपनी व्यापार भी कर रही है और शाशन भी कर रही है. तो ऐसी परिस् बंगाल का गवर्नर जन्रल वो राजा नहीं है लेकिन वह पूरा निर्णय लेने की ताकत रखता है. हमने पहली बार ही देखा कि राजा नहीं है लेकिन निर्णय लेने की ताकत रखता है. बंगाल के गवर्नर जन्रल का पद और हमारे देश के पहले गवर्नर जन्रल वार लेन हेस्टिंग, बंगाल के पहले गवर्नर जन्रल है, सहायता है तू चार सदस्यों की काउंसिल, अब समझना, सहायता जैसे भी प्रधान मंत्री है, अब इतना बड़ा शेत्रक तक आके लिए प्रधान मंत्री सब कर लेंगे, तो हमने का देखो भई, आपको चार और मंत्र मंत्री दे देते हैं, जो आप सजेशन देंगे, वो काम को करेंगे, तो काउंसिल, मंत्री परिशद, जैसे होता है न वो शुरुवात, कितने मेंबरों की काउंसिल केवल, चार, कोन से चार लोग थे हैं, बारवेल, क्लेवरिंग, प्रांसिस, और मौनसन, कलकत्ता में चीप जस्टिस, मुख्य न आएधिस थे सर एलीज, इंपे, चेम्बर्स, लिमेस्टर, तता हाइड, तीन अन्य न आएधिस थे, चेम्बर्स था, लिमेस्टर था, हाइड, कम्पनी के कर्मचारी के निजी व्यापार पर जगड़ा इसी कारण से था, उपहार या विश्व लेना, क्योंकि ये लोग बहुत ही उप्रस्टाचार हमारे देश में था नहीं, ये पूरी देन शुद्ध रूप से किन की हैं, ब्रिटीश अर्स की, तो ये वो पहले पॉइंट है, जो 1773 में, आप देखो इसमें 3-4 चीजे, फैक्ट की हैं, जो रटनी पड़ेगी, जैस बहुत कॉमन हैं, लेकिन ये जो है, ये रटना पड़ेगा, नाम में एली जिम पे जरूर याद रखे, बाकी भली भूल जाएं, क्योंकि मुख्य नयादिश थे, यूपीसी ने, कुछ PCS वालों को अचानक सपने आ जाते हैं, तो वे विचारे पूछते, एली जिम पे मेर नीजी व्यापार पर प्रतीबन और काउनसिल का निर्मान, गवर्नर जन्रल और उसकी काउनसिल का निर्मान, तीन बाते बिलकुल पता होनी चेवा, obviously पहली पहली बार ही कानून आया है, तो ये पता चले निर्नाई लेने वाला कोन होगा, किसको जवाब देहीता देनी तो फिर से रिपीट कर रहा हूँ मैं, वारेन हेस्टिंग, बंगाल के प्रतम गवर्णर जन्रल, अब यहां एक सिक्वेंस समझ लीजे, 1773 में ये बनते हैं बंगाल के गवर्णर जन्रल, फिर 1833 में इनको बंगाल का वड नहीं, मतलब इन बदमाश लोगों ने 1833 में ही सपने देखने, उनको पता चल गया कि अब तो पूरा भारत ही, तो क्या बोलने लग गएं, भारत का गवर्णर जन्रल, और उसी को आगे बढ़ाएं तो 1858 में, और उसी को आगे बढ़ाएं, तो 1950 में हैं, राष्ट पती, तो सबसे पहले बंगाल का, भारत का, फिर व्याईस राय और फिर वो शब्द बनता हैं, राष्ट पती, दूसरा, ये चार सदस्य काउंसिल आज भी हमारे देश में हैं, लेकिन अब वो चार नहीं, अब वो 15% की काउंसिल है, 91 वा सविधान संशोधन, किसी भी मंत्री परिशद में उस विधान सबा या विधाई का संसद के, अधिक्तम 15% लोग मंत्री पद्धारन कर सकते हैं, प्रधान मंत्री या मुख्य मंत्री सहित, पर जहाँ नमबर कम हो जाएगा वहां मिनीमम बारा लोग रहेंगे ही, मतलब ऐसा हमारे देश में कोई राज्य नहीं है, जहाँ बारा लोग ना रहें, मतलब अधिक्तम बारा लोग वहां रह सकते हैं, बारा से ज्यादा के वल तबी होगा, जब वहां राज्य वो 15% की श इतने लोग रह सकते हैं मंत्रे, 12, 9 नहीं, क्योंकि 9 तो 15% में अगर आप बातचीत करोगे तो 9 लोग और एक मुख्य मंत्री और 8 दिल्ली नहीं समाला जाएगा, तो अधिक्तम कितनी अनुमती दे दी, 12, सिक्किम में 40 ही लोग है, गोवा में 40 ही लोग है, अब मान लेते हैं 403 सिटी यूपी के हैं, 400 पकड़ लेते हैं, तो यहां 12 नहीं है, अब यहां 15%, इसका मतलब यह हुआ, 15% अतुआ 12, जो भी अधिक हो वो नियम है, तो यह काउंसिल का नियम हमारे देश में आज भी है, तब कितने लोगों की काउंसिल बनाई हमने, और आज 15 परसे हैं, पि पहले कलकत्ता से शिप्ट हुआ था लोकतभा विदा, जो संसद है न, उसी की बिल्डिंग के पास ही, फिर बाद में सुप्रीम कोट की एक अलग बिल्डिंग बनाई गए, और मुखे नया दिश और एली जिम पे थे, कमपनी के करमचारियों को नीजी व्यापर, आज भी ह सरकारी शिक्षक है, उसको कोचिंग लेने के अनुमती नहीं है, सरकारी अस्पताल को, डॉक्टर को क्लिनिक खोलने के अनुमती पर चल जाता है, थोड़ा सा ब्रेक ले लीते हैं, मेराथन क्लास आप लोग बहुत बेहतर तरीके से पूरा कर रहें, इसे प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए, मैं आपका दो मिनिट का समय लूगा, ताकि आपको आने वाले समय में, एक बेहतर तरीके की जानकारी मिल सके, यदि आप दोजार चोबिस पच्चिस की प्लानिंग कर रहे हैं, दोजार चोबिस पच्चिस यदि आप एक प्रॉपर तरीके की गाइड लाइन प्रॉपर तरीके से तयारी पूरा करना चाहते हैं तो आप जुड सकते हैं अनेकेडमी के साथ, सवाल यह है कि क्यों अनेकेडमी, तो यह सब्सक्रिप्शन वैसा सब्सक्रिप्शन नहीं है जैसे बाकी प्लेटफॉर्म में, कोर्स आप जब पर्चेस करते तो आपको एक टीचर और एक कोर्स दे दिया जाता है, यह कैसा अनेकेडमी सब्सक्रिप्शन है, जिसमें आपको किवल एक टाइम लिमिट बाउनडेड है, बाकी कोई बाउनडेशन नहीं है, आप अपने सब्सक्रिप्शन में सारे टीचर की क्लास देख सकते हैं, एक ही सब्जेक प और सबसे बड़ी बात आपको अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका तो यदि आप तयारी की प्लानिंग कर रहे और अनलाइन प्लेटफर्म ढून रहे हैं तो मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि इससे बेस्ट और कोई नहीं पिछले दो वर्षों का अधबुत रिजर्ट आपके सामने हैं स्क्रीन पर आप देख सकते 170 से ज्यादा टॉपर 2020 में और 197 टॉपर 2021 में अनेकेडमी नहीं दिये सबसे बेहतरीन रिजर्ट और इस समय अनेकेडमी ने एक बेहतरीन चीज किये जो खास करके उन विद्यारतियों के लिए जो गरीब है उन्हें लगता है कि वो क्योंकि अनेकेडमी सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन में जो सबसे ज़्यादा फ्री माटेरियल उपलब्द कराता है लेकिन कई बच्चों का कहना था कि भई हमें अनेकेडमी से क्लासेज चाहिए मिनीमम प्राइस में तो अनेकेडमी लेकर आया है अनेकेडमी स्टोर इसके माध्यम से आपको GS, CSET और Current Affairs की क्लासेज बहुत मिनीमम प्राइस में ये रिकॉर्डेट क्लासेज भी रहेगी लायू क्लासेज भी रहेगी ये module टाइप है module किसे कहते हैं यदि आपने YouTube पर बहुत कुछ कवर कर लिया लेकिन आपको दो सब्जे कवर करने है तो आप अनेकेडमी स्टोर के माध्यम से कवर कर सकते हैं पर अगर आप Complete Preparation चाहते Complete Preparation तो आपके पास है Plus और Iconic Iconic क्या होता है आपके पर आपको देते रहूगा तो Iconic जो है उसमें सारे Plus Benefit One to One Mentorship Discord नामक एप पर Doubt Solving Session होते हैं पूरी तरह से Library आपको Open Library खास करके Digital Library और Offline Test भी इसमें उपलब्द कराई जाते हैं Open Academy Offline Mode में भी आ चुका English Medium में वहाँ भी आपको Offline के साथ ये पूरा Online Subscription Plus वाला मिल जाता है Plus में सारी चीज़े मिलेगी बस Mentor नहीं मिलते हैं बाकि आपको C-Sate, G-S, Current Appear Question Test, Series, Doubt Solving सारी चीज़े मिलती है Material भी आपको लेना नहीं है सारा Material आपको Free of course लिया जाता है Iconic में Physical material मिल जाता है Plus में आपको पूरा Digital material मिल जाता है ताकि आप बेटर तरीके से तैयारी कर सके MK LiU हमारा Refer Code है ये क्या होता है बई? तो हमारा ये Refer Code आपको Instant 10% Discount और सबसे Best offer उपलबद कराता है साथी साथ MK LiU में हम Doubt Clearing के माध्यम से आपको Guidance उपलबद कराते हैं Mock Test आप हमारे वाले टेस्ट देते रहोगे Personal Mentorship हमारी तरफ से मिलती है और Unacademy के वो सारे Benefit एक ही Course में Pre-Mains Interview सारी तैयारिया आपको उपलबद कराई जाती है तो ये है Unacademy Online Platform भारत का सबसे Best Platform अगर आप इससे Better Platform ढूण पाए तो मुझे Commits करिएगा बाकि आप लोग अपने मेरा थन क्लास को पूरा देखिएगा मेरा दावा है कि इस क्लास के बाद न केवल रिवीजन आपका बेटर होगा बलकि इस क्लास को आप दो से तीन बार देख लिजे आप इंडियन जोगराफी में 10 में से 7-8 सवाल केवल इस क्लास से ही अटेम कर ले प्रॉपर याद करेगा इसके माटेरियल को पीडियप को हमने इसी क्लास में नीचे लिंक कर दिया है तो सभी को बे स्टॉप लख कंटीनियू देखते चलिए मेरातन क्लास धन्यवाद अब आते हैं बंगाल जुडिश्री एक्ट 1781 कितने साल बीद गए आठ साल देखो आठ साल में पहले कानून के ड्रॉबेक पता चले सबसे बड़ा ड्रॉबेक क्या या पता है सुप्रीम कोट कलकत्ता का और बंगाल का जो गवर्नर जनरल है वो ही जगड़े कर रहे थे कि मैं बड़ा सुप्रीम कोट कहती थी ति तुम भूल गए मैं सुप्रीम कोट तो तकलीप कई बार हो जाती थी कि बंगाल के गवर्नर जनरल ने एक आदेश पार भेजा कि मान्य नयाधिश महोद है आपको ये करना है उनने का करना है मैं तुमारे अंडर में हो मैं नयाधिश मुख्य नयाधिश हूँ अब मैं तुमें एक पत्र भेज रहा हूँ और तुम ध्यान से सुनो तुमें अब यही करना होगा तो पहले इस क्लियारिटी को लाना बहुत जरूरी था और इसलिए इसका नाम क्या रखा जुडी श्री इसमें ये क्लियारिटी बता दी कि तुम दोनों लोग अलग अलग हो तुम जन्रली जगडे ना करो रेगुलेटिंग एक्ट के दोशों को दूर करने के लिए इस एक्ट को बंदोबस्त कानून के नाम से भी जाना जाता है देखेंगे क्योंकि इसमें प्रताय शुरू होगी की टेक्स वसूल करने के लिए क्या अपनाया जाए कमपनी के करमचारी द्वारा राच किये करमचारी के रूप में किये गए किसी भी कार्य के लिए न्यायाले में उत्तरदाई नहीं ठैराया जा सकता हिंदूों के मुकदमों का निर्ने हिंदू कानून और मुस्लमों के मुकदमों का निर्नय इसलामी कानून के अनुसाथ क्यूंकि अब जुडिश्री में कई सारे भारतिय भी पहुचने लगे जहां उन्हें ये दिखने लगा कि यहां तो सच में राजा की बात नहीं चलती सच और जूट के लिए बहस होती हैं फिर निर्नय लिया जाता है तो सवाल ये हुआ कि इनके निर्नय क्या ले क्या ब्रिटिश कानून के अकॉर्डिंग ले तो कहां नहीं हिंदूों के निर्नय हिंदूों के कानून हिंदू का कानून क्या था तो जो उनके वेदों में जो बाते बताई उनके अकॉर्डिंग क फिर 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट कम्पनी के ये पॉइंट ध्यान से समझेंगे 1784 पहला कानून है जहां वर्ड आज सकता है दुवेध शाशन पहला देखो दुवेध शाशन कई बार आएगा दुवेध शाशन 1784 के कानून में भी आएगा 1919 के कानून में भी आएगा यहां तक की 1935 में भी हम कहेंगे तो यह अलग अलग तरीक है समझना कम्पनी को जवाब देता है इधर ध्यान देना लक्ष्मी कान में कुछ गलतिया है इसको सुधार रहे हम फाइनल यह जो बता रह यह अंतिम है लक्ष्मी कान में यहां गलतिया है तो थोड़ा उस पर ध्यान देंगे इधर अब ध्यान से सुनेंगे द्वेद शाशन क्यूँ क्यूंकि कम्पनी को कहा गया कि देखो मवदय तुमें दो काम करने है एक तो अपना व्यापार भी करना है देश में भारत में और तुमें भारत का जो भूभाग जीता है वहां राजनितिक शक्ति के रूप में भी कंट्रोल इस्थापित रखना ह कई ऐसा ना हो कि तुमारी पॉलिटिकल पावर कुछ समय के बाद खत्म हो जाए तो इनों ने कहा कि बोड आप कंट्रोल नाम क्या रखा उसका बोड आप कंट्रोल तेखो कंट्रोल वर्ड इसलिए क्यूंकि नियंत्रन कायम रखना है और दूसरे का नाम रखा है बोड दाइरेक्टर करने वाली जगह पर तो बोड आप डाइरेक्टर किसको संभालेगी व्यापार को और बोड आप कंट्रोल यह दोनों अलग अलग कंट्रोल जैसे एक तरीके से संस्ताय बनती जाएगे तो कंपनी में पहली बार क्या हुआ और राजनेती कार्यों को कोई और हेड कर रहा है और ये कब खतम होगा 1858 के कानून में तो इसको याद रखने का बड़ा अच्छा तरीका ये है, उल्टा करो तो 58 का 85, 84 वाली बात याद आएगी, तो बनता कब है, 84, खतम कब होगा, ये दोहरा या दुएद शाशन की व्यवस्ता है, जो लोग पहली बार भी चुन रहे हैं, ध्यान से समझे, कि अब कमपनी ने भारत के बहुत सारे हिस्से को अपने कबजे में ले लिया है, और भी वो हिस्से कबजे में ले रही है, तो उसके पॉलिटिकल वर्क बढ़ रहे हैं, अब कलपना करते हैं तोड़ा प्रेक्टिकल, मोदी जी को हमने एक और कांसोपा हैं, कि वह अपनी अब मुझे बताओ, वो जनता की बाते सुने कि दुकान में बैठे हैं, तो हमने कहा कि ठीक है भई जगडा हो रहा है, तो ऐसा करते हैं, दो लोग तय कर देते हैं, एक मोदी जी से कह दिया कि आप केवल राजनीती देखो, और दूसरा उनका कोई व्यक्ति परिचयका होग उनसे कहा कि दुकान समालो, क्या समझ में आ रहा हैं, जिम्मेदारिया दोहरी हो गई नहीं आप, थोड़ा प्रेक्टिकल लोगे तो चीजे जल्दी समझ में आते हैं, थोड़ा एतिहासी क्योंकि बीच चुकी ए बाते, तो समझने में कम आते हैं, पर अप्रेक्टिकल ले क्या होगा, इधर धियान देंगे और पहली बार कम्पनी के अधीन शेत्र को क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, देखो, यहां पर संसद ने दिमाग लगाया, इस कौन सी संसद ने, बृतेन की और कम्पनी को इंडाइरेक्ली बोल दिया, कि तुमें हम जब चाहे तब, क्योंक मालिक उसका संसद, और संसद मालिक मतलब हम जब तक चाहेंगे, कम्पनी के जो अधिकारिये न, वो समझ गए थे, कि अब अपने दिन ज्यादा नहीं रहे है, हमने एक मेहनत से इतना बड़ा शेत्र कबजे में तो कर लिया, लेकिन अब ये बहुत जल्द ही हम से कौन छीन ब्रिटिश राष्ट की नीती के विरुद्ध है, मतलब हमारे बगेर अनुमती के तुम कोई निर्णय नहीं लोगे, भारत में उपने वेशिकाल में केवल दो ही अधिनियम में ब्रिटिश सरकार द्वारा सामराज्य विस्तार की नीती को घोशित रुप से अस्विकार किय एक तो 1784 में और 1858 में, 1858 में उन्होंने डिकलियर कर दिया कि अब हम किसी राजा की देशी रियासत प्राप्त करना नहीं चाहते, लेकिन 1784 में भी उन्होंने ऐसा इंडाइरेक्ली वास्तविक रूप में वो कम्पनी को डरा रहे हैं, और 1858 में वो देश को ये समझा रहे कि अब हमें कोई और देशी रियासत नहीं चाहिए, राजनीती समझ रहे हो उदर ब्रिटेन के सांसद वालों की वे कम्पनी को ये बता रहे हैं कि तुम हमारी अनुमती के बगेर कुछ भी नहीं कर सकते, 1813 तो आपी ज़रा रिपीट करते हैं, 1773, 1781, 1774, 1773 में सुप्रिम कोट, बंगाल का गवर्नर जनरल, काउंसील और नीजी व्यापार प्रतिबंदित, 1781 में थोड़ी सी क्लियारिटी आ गई कि कोई भी वहाँ जिम्मेदारी नहीं रहेगी कामों की और साती सात हिंदू और मुसलिमों के जो भी विवाद होंगे उनके उनके कानून से, 1784 में द्वेद शाषन शुरू हुआ, कमपनी के काम बाट दिये गए, कमपनी में एक जो बोर्ड आप डाइरेक्टर था, और जो कंट्रोल था, वो पॉलिटिकल और ये व्यापार वाला, और सबसे ज़्यादा जरूरी ये कह दिया गया, कि अब आप विस्तार हमारी अनुमती के बगेर नहीं कर सकते, अब आते 1813 का कानून, अभ्याद दे समझना, 1813 तक इनोंने पूरा समाज की स्टडी लगभग कर लिये, लेकिन अभी ये और भी हमारे समाज को समझना चाहते हैं, अब 1813 का ये वो दौर है, इस दौर में पह साई धर्म प्रचारक हैं, उनको भेजा जाएगा, और क्यूंकि कमपनी को इंडारेक्ली इशारा कर दिया था कि हमारा है ये सब कुछ, तो दूसरा इशारा 1813 में, कमपनी को केवल चीन के साथ और चाय के साथ व्यापार की मोनोपोली रहने दी, और बाकि सभी शेत्र में क कि अब हम दूसरी कमपनिया भी भेज रहे हैं, पर इसका एक और बड़ा रीजन है, 1810 आते आते ब्रिटेन में ओध्योगी क्रांती हो चुकी थी, इंडस्ट्री रिवोलूशन में इतना प्रोड़क्शन हो गया था, कि अब वो टेंशन में थे कि इसको बेचेंगे कहां प तो भारतिय लोग विरोध कर रहे हैं, तो भारतिय लोगों को कैसे बताया जाए कि धोती खराब हैं, तो हम क्या करेंगे, एक नाटक बनाएंगे, धोती पहनने वाले की धोती फाड़ेंगे, उतारेंगे, उचको बदनाम करेंगे, मुर्ख दिखाएंगे, गधा दिखाए और धोती पहनने का मतलब गवार, उसके बाद फिर लोग क्या पहनना शुरू करेंगे, और इसलिए कमपनिया अपना प्रोडक्ट बेच पाएगी, हम दातोन करते थे नीम की लकडी से, वो लेकर आएंगे प्लास्टिक की चीज, उसको दिखाएंगे, कि जो नीम की लकडी से दातोन करें, वो गवार, और जो प्लास्टिक का केमिकल घिसता रहें, वो इंटलीजेन, वो महान, तो इस तरीके से हमारी मानसिक्ताओं को बदला जाएगा, हम पहले सोचते थे, कि चेहरे पर कोई केमिकल लगाना अच्छा नहीं है, पर फिर एक सुंदरी आकर कहेगी, मे तो यह सब क्या है, मानसिक्ता बदलने का खेल, यह शुरू हो जाएगा 1813 से, क्योंकि इन गंदे लोगों को अपने इंडस्ट्रियल प्रोड़क्ट हमारे देश में बेचने, हम खरीदने को तयार नहीं है, पर वो ऐसा दिमाग लगाएंगे, कि हम कहेंगे लाइन लगाकर कि हमें पहले दे दो, क्योंकि सबसे पहले जरुवत इसकी मुझे ही तो थी, तो चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर कमपनी के व्यापारी के अकाधिकार समाप्त, इसको पूर्न अकाधिकार की समापती नहीं कहेंगे, पूर्न अकाधिकार 1833 में समापत होंगे, प्रतेक ब्रिटिश कम्पनी प्रतेक वर्ष साहित्य और विज्ञान के प्रसार के लिए एक लाग खर्च करेगी, कभी किये नहीं नहीं, बट ऐसा क्यों कर रहे हैं अभी और पढ़ना चाहते हैं, एक्चुल में कुछ ब्रिटिश को भारतिय सब्व्यता ने इतना और भी पढ़ना है, फिर दीमे दीमे कुछ और व्यक्ति आएंगे जो भारतिय इतिहास को पढ़ने वाले लोगों का मजाक उड़ाएंगे, वो कहेंगे तुम गधे हो, इनके पास क्या नौलेज होगा, इनके पास नौलेज होता तो यह हमारे गुलाम होते क्या, नौलेज तो साथ से तेरा दिन तक आग भुज नहीं पाई थी, कल्प ना करो, लाइबरीरी में किताबे कितनी होगी, कहने गाभी प्रा है कि अब ब्रिटेन में दो तरीके के लोग है, एक जो भारतियों के इतिहास से प्रेम करने वाले, और दूसरे जो भारतियों को मुर्क समझने लेकिन प्रेम करने वालों को पता हैं कि हम अगर इसको लागू करवाएंगे, तो भारतियों अपने आपको गवरानवित महसूस करेंगे, और हमें तो ये प्रूब करना है कि तुम तो मुर्क हो, तो फिर फाइनली निर्नेली आ जाएगा कि भारतियों को क्या साबित किया मुर्क और बताया जाए कि पश्यम सब्यता ही सबसे उतकरष्ट सब्यता है, भारत में इसाई धर्म का प्रचार करने की स्वतंत्रता, यहां से इसाई धर्म का प्रवेश ओफीशली होता है, तो क्या भारत में इसके पहले इसाई धर्म के लोग नहीं थे, प्रचार करने के बहुत पहले से ही उरोप से लोग आते थे, लेकिन ब्रिटेन ने ओफिशली इसाई धर्म के प्रचार के लिए लोगों को भेजा, गवर्नर जन्रल और बंगाल 1833 में, अब क्या कहलाया, भारत का गवर्नर जन्रल, पहले भारत के गवर्नर जन्रल बने, विलियम बेंटिक, कमपनी के व्यापारी के काधिकार की पूर्न तह, अब शब्द पर गौर करेंगे, प्रस्ण पूछा मैंने, कमपनी का व्यापारी के काधिकार कब समाप्त हुआ, 13 में, कमपनी का पूर्न तह, व्यापारी के काधिकार कब समाप्त हुआ, 33 में, शब्द प प्रावधान ये अपने आपको साबित कर रहे हैं कि हम मानवता के सबसे बड़े पुजारी है ये साबित कर रहे हैं कि हम लोग आपको एक बेहतर मनुष्य बनाने आए हैं ये साबित करेंगे कि हमारे माध्यम से ही चीजे बदलेगी जैसे कि 1829 में कौन सा कानून आता है सती प्रथा का समापन अरे आता है न पर वो कानून बनता यहां पर है इसलिए उसका वर्नन इन में नहीं होता क्योंकि वो यही पर बनाया गया था और ये जो कानून आई है सब कहां से बन कर आ रहे हैं ब्रिटेन से तो हम इसकी स्टडी कर रहे हैं प्रशाचनिक मामलो का में सभी में लिखा होता था कि अगले 20 वर्श के लिए हम तुमें पुन सारे निर्णय लेने के अधिकार देते हैं किने हैं कमपनी को इसमें भी लिखा हुआ है कि 20 वर्श के लिए लेकिन इस कानून में इनोंने ऐसा लिखना बन कर दिया मतलब अब कमपनी को अप्रत्यक् में भारत के भुभाग को ले लेंगे। ये कौन किसको बता रहा है? ब्रिटेन की संसद, ब्रिटेन की इस्ट इंडिया कमपनी को. वैसे कमपनी में तो जो कंट्रोल वाले लोग होते थे, वो भी पूरी तरह से संसद ही तय करती थी, डाइरेक्टर वाले जो लोग होते थे, कमपनी तय करती थी, व्यापार करने वाले. 1853 में पहली बार गवर्नर जनरल की काउंसिल के विधाई और प्रशाशनी काम अलग किये गए, मतलब समझना, कानून बनाने की जिम्मेदारी अब अलग है, और कानून को लागू करने की जिम्मेदारी अलग है, मतलब कवर्नर जनरल के लिए केंद्रिय विधान परिशद, मतलब हमारे संसद की स्थापना का विचार कब आने लगा, 1853 में एक विधान परिशद होगी, भली उसका नाम विधान परिशद कह रहे हैं, लेकिन वास्तविक रूप में एक तरीके की केंद्रिय विधाई का बनेगी सिविल सेवकों के चयन आपके लिए यहां पहली पॉजिटिव खबर कि कहा जाता है कि अब अभी तप ब्रिटेन का जो संसत था वो कहता था कि अधिकारी होगा, लेकिन अब कहा कि नहीं अब यहां से क्या शुरू होगा, ओपन कॉम्पीटिशन, पर यह कॉम्पीटिशन क सहां होगा, लंदन में परिक्षायोजित होगी, नवंबर में परिक्षा होती थी, मार्च में फॉर्म आते थे, सीधा मेंस लिखना होता था और फिर इंटर्व्य होता था, उच समय पीटि जैसा प्रावधान इसले नहीं था, क्योंकि लोग ही ज्यादा नहीं थे, पीटि को चुन लिया, तो फिर लिखने वाले केवल कितने रहे, 15,000, उस समय भाग लेने वाले ही 12,000 होते थे, तो चेक करने में उतनी कोई दिक्कत नहीं आती थे, पहली बार केंद्रिय विधान परिशद में इस्थाई, इस्थानिय प्रतिनिदित्व, बंगाल, मदराज, बंब करनी हैं, कलकत्ता में, क्योंकि उस समय पूरा मुख्याल है, उनका कलकत्ता ही था, अब आते हैं 1857 की हो गई क्रांती, और इस क्रांती में इस्थे इंडिया कंपनी पूरी तरह से हार जाती, पर दो कारणों से बच गई, पहला तो हमारी ही लोग, जो थे वो पूरी तरह ए पतना, तो सभी को कंट्रोल करने का उनको मुखा मिल गया, दूसरा, बृतेन ने अत्रिक्त सेना भेजी थी, तब जाकर वह इस्थे इंडिया कंपनी इस शेत्र को बचा पाई, तो फाइनली मुखा मिल गया, जो अठ्रासो त्रेपन में सोचा था था न, कि हम तुमें कभी भी हटा देंगे, तो अठ्रासो अठ्वान में फाइनल निर्ना ले लिया, और वह निर्ना क्या रहा, कि अब पूरी तऱ से इस शेत्र का निर्ना ले लिया जाएगा, बिटेन की संसद, मतलब अब हम कह सकते हैं, कि पूरी तऱ से इश किसके नियन्तरन में आ गया, तेन की संसद के, मतलब अब वास्तविक रूप में देश गुलाम बन गया, इसका? ब्रिटिश ताज का, यह कहलाएगा वास्तविक गुलामी का दोर, तो हम कह देथी कि हमें 200 साल से ज्यादा हुए, लेकिन वास्तविक रूप में कब से लेकर कब तक गुलाम माने गए? अफिशली लगभग 89 एर्स तक, 89 एर्स तक, तो लगभग यह 90 साल, पर गुलामी तो 1757 से हलकी पुलकी शुरू हो गई थी, इसलिए 1757 से 1947 एक सो नब्बे साथ, तो 1757 से शुरू करो तो एक सो नब्बे साथ, और 1858 से देखो तो 89 एर्स, काफी लबा समय रहा, इतने लंबे समय में इन्होंने हमारा केवल शोशन किया, 1858 में पहला परिवर्तन, अब गवर्णर जन्रल, देखो इसका नाम ध्यान से देखो ज़रा, वाइस, रॉयल फेमेली का उपव्यक्ति, इसका मतलब अब बताना चाह रहे हैं, कि अब ये कंपनी का अधिकारी नहीं है, ये प्रत्यक्ष रूप से ब्रिटेन संसद्वारा नियूक्त किया गया व्यक्ति है, इसलिए नाम क्या रखा, वाइस रॉय, दूसरा, यहां इन्होंने नाम रखा, वाइस रॉय, लौड केनिंग भारत के प्रमुक वाइस रॉय बने, पर उन्होंने वहां पर भी एक मंत्री नियूक्त किया, जैसे आज हमारे देश में कानून मंत्री है, आज हमारे देश में रेल मंत्री है, हमारे देश में आज अलग-लग मंत्री है, वैसे ब्रिटेन में एक मंत्री बन गया, उसका नाम क्या रखा, भारत का मंत्री, लेकिन उसको नाम दिया गया सचीव, भारत का सचिव, सेकेटरी, तो मुझे बताओ कि वाइसराय और सचिव में बड़ा कोन, सचिव क्योंकि वो डाइरेक्ली संसद के नियंत्रन में हैं और उसके नियंत्रन में हैं वाइसराय, और वाइसराय के नियंत्रन में हैं बाकी राज्यों के गवर्नर, क्या ये बात समझ में आ रही हैं, बैटना है लाली की निकलना है, बैटना है तो प्रॉपर बैठो लोट करते चलो इधर उदर घुमो नहीं ज़्यादा, इधर फेर, चले जाओ जली से नीचे से बिलकुल, बोर्ड आप कंट्रोल, बोर्ड आप डाइरेक्टर, ये कब खतम, कब बने थे, 1784 में ये क्या कर दिया? समाप, उसका कारण है क्योंकि अब तो कोई जगडा ही नहीं, कमपनी से कहा तुम बिजनेस करो तुम्हें जो करना है, पर अब तुम मामले में कोई हस्तक्षेप करने वाले वेक्ती नहीं हो, तो द्वेद शाषन जो शुरू किया था वो समाप तो जो ब्रिटिश काबिनेट का सदस्य है, ब्रिटिश ब्रिटेन की पारलियामेंट के प्रती जिम्मेदार है और उस सचिव की साहिता के लिए कितने लोगों की सदस्यता है, 15 लोग कहां पर? ब्रिटेन में, मतलब वो मंतरी की अंतरगत काम करने वाले लोग है, ये कानून बना, 1858 जब हमारे देश में पहला स्वतंत्रता संग्राम हो गया था, अब देखो दो तीन चीजे, इन्हें ये भी पता चला, कानून होने का जो क्रांती हुई थी, तो ततकालिन कारन तो एक पता चल गया था, कार्तूस, उन्हें पता चला कि ये लोग धर्म के नाम पर क् तो इन्होंने पूरे मिश्नरी से कह दिया, कि तुम हमारे सरक्षन में, तुम अपने मर्जी से खेलो, हमारे पास आना नहीं, हम धर्म के नाम पर इनके साथ जगडा लेने की हिम्मत, नहीं तो हम या टिकने वाले, नहीं है, तो मिश्नरीों को अलग कर दिया था इस कानून दूसरा बहुत बड़ा परिवर्तर, दूसरा कारण ढूडा गया कि आखिर भारतिये शांत सुभाव के लोग इतने करांतिकारी कैसे हो गए, तो पता चला डल हो जी, और एक और था वेले जेली, ये दोनों ही लोगों ने ऐसी नीतिया अपना ही थी, कि किसी ने किसी तरीक फिर उसकी रियासत कबजे में कर लेते थे, दूसरा राजा को सेना नी रखने देते थे, वो कहते थे कि हमारी सेना रहेगी और तुम उसको पैसे देते रहना, तो एक तो थी उनकी हडप नीति, जिसको नाम था वेली जली ने दिया, और डल हो जी की सहायक संदी, वो क्या क गुसे में आ गए, कि तुम हम पर ही हम तुमारी मदद करें और तुम हमारा ही रियासत कबजे में करना चाहरे है, तो फिर महरानी ने आश्वाजन दिया कि अब तुमारा भी सम्मान वैसा ही होगा, जैसे कि हमारा होता है, और आपके किसी भी रियासत को अब हम कबजे में क करना नहीं चाहते, क्योंकि वास्तविक बचाया उन्होंने ही, अब देखो, यहां एक चोटी सी बात समझना कि कोई कहेगा कि सिंधिया के परिवार ने 1858 में भारतिये करांतिकारियों का 57 में साथ नहीं दिया, वह लड़ाई राष्ट निर्मान की लड़ाई रियल में नहीं साथ, इसके आधार पर आप यह तहीं नहीं कर सकते हैं कि वह देश द्रोई है या देश भक्त हैं, क्योंकि उस समय देश नाम का कोई विचार ही नहीं था, उस समय तो हर व्यक्ति अपने अपने शेत्र के लिए लड़ रहा था, जैसे कई बार कुछ वाट्सप इनिवर्श शेत्र के प्रति अपने कर्तव्य बोच से बंधने लगे, तब तक तो राजाओ के ही शाशन हुआ करते थे, तो भारत में पहला परिवर्तन गवर्णर जनरल क्या बन गया? वाइसराय, पहले वाइसराय है, तो बंगाल का पहला गवर्णर जनरल हेस्टिंग, भारत का गव माउन बेटन, और आजाद स्वतंत्र भारत का पहला गवर्णर जनरल माउन बेंटन है, आजादी के बाद भी हमने उन्हें रोका था, और रियल में क्योंकि उनके प्रति, हमारे भारतियों के प्रति उतने खराब विचार नहीं थे, अब वापिस आईए, सचिव, वहां का मन्ति जो भारत के प्रति निटने गा, 1861 का भारत परिष्द अधिनियम अभ्यान से समझेगे, अब क्यूंकि क्रान्ती हो गई है, तो कहीं पर भी जब क्रान्ती होती है, तो शाषक जो होता है, वो पूचता है भी क्रांती तो हो गई, अब मुझे बताओ कि यहां शाशन करें कैसे, तो उनको पता है कि वो कोन बता पाएगा, यहां लंबे समय से शाशन जिन राजा महाराजाओं ने किया होगा, तो उनको बुलाएंगे, और कहेंगे कि आप हमें सजेशन दो, कि यहां कैसे कानून दगो के रूप में सामिल किया जाए, लेकिन वाइसराय जिनको शामिल कर रहा है, वो कोई राष्ट भक्त और देश भक्त नहीं है, वो वास्तविक रूप में ब्रिटिश भक्त ही है, और वो उनको क्यों बुलाएंगा, क्योंकि जो उनके favor में बात करेगा, उनको कोई भी बुलाता है, कोई विरोधी को तो रखने वाला नहीं है, obviously ये कल्पना मत सोचना कि पहली बार भारतिये हो गया, तो अंदर से आवा जाती है, अच्छा अब भारतियों को मौका, जो भारतिये शामिल हो रहे हैं, वे ब्रिटेन की मदद कर रहे हैं, कैसे इनको कंट्रोल किया जा सके, तो ज्यादा खुश होने की जरूत नहीं है, तो इसको सुनते अंदर से, अब आ गए ना कि भारतियों को भी शामिल कर रहे हैं, हलकी पुलकी खुश होनी चीए, कि चलो भारतियों को अब ये अपनी मजबूरी के कारणी सही शामिल तो करने लगे, विधी निर्मा कहां पड़ा था, हमने केंद्रिय करन कर दिया था बहुत ज्यादा, 1833 में इनोंने भारत का गवर्नर जनरल जब बनाया, तो उसको बहुत सारी शक्तिया दे दी थी, पर बात में पता चला कि इसके कारण जो रिजनल भाग थे, मुंबई प्रान था, बंगाल का प्रान था, मदरास प्रान था, अलग-लग प्रानतों में बढ़िया काम नहीं हो रहे थे, तो कहां कि वाइसराय बड़े बड़े निर्ने ले और चोटे-चोटे निर्ने किस पर छोड़ दे? अलग-अलग प्रानतों के गवर्नरों पर, तो इसको नाम क्या दिया जाएगा? decentralization विकेंद्री करन जैसे पंचायते वनाई गए तो वैसे ही वहाँ पर विकेंद्री करन की प्रक्रिया शुरू हुई वाइसराय को अपनी काउंसिल की सिपारिश के बिना अध्यादेश इस्टार लगाए तो ये पॉइंट important है हमारे देश के सविधान में आर्टीकल one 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 और इसको याद रखने का simple तरीका मतलब sorry one two three अध्याद शमा चाहूंगा one two three इसको याद रखने का तरीका एक दो तीन और कानून बन गया वही कानून बनाना कोई साधारन बात नहीं देश में पहले तो लोकसभा में प्रस्ताव या राज्यसभा में प्रस्ताव फिर पारित होना फिर दूसरे सदन से पारित होना फिर उसके बाद राष्टपती की साइन मिलना फिर जाकर कानून और यहाँ तो क्या है बस एक व्यक्ती ने साइन कर दी और क्या हो गया कानून तो अध्यादेश की शक्ति कहां से शुरू हुई 1861 तो 1861 में दो बड़ी बाते भारतियों को शामिल किया गया और दूसरा अध्यादेश का अधिकार फिर आते हैं 1892 का कानून इसमें विधान परिशत के सदस्यों को बजट पर बहस करने और प्रश्न पूछने का अधिकार समझना यहां प्लीज अप केंद्रिय विधाई का शुरू हो गई थी बनना अब पहले क्या होता था कि मानलो की बजट का दाइत्व सौब दिया था सारी चीजे हो गई ध्यान से सुनिंगे कैसे कहानी तोड़ा प्रेक्टिकलर मान लेते हैं कि बजट में वो अपने शोक पूरे कर रहे है उसमें उले हमें तो नहीं पता तो फिर वाईसराय ने का कि अच्छा अब जब मीटिंग होगी न तब तुम यह सबात सामने रखना कि क्या उन्हों ने जो खडचे किये थे वो सही धंग से किये थे कि नहीं तो यहां अब उनसे सवाल करने शुरू होंगे, इससे वरगी करन होगा, प्रथक करन शुरू होगा, विधाई का और कार्य पालिका में जो सवाल पूछेगा, वो विधाई का जो जवाब देगा, जिसको दाइतुव दिया गया, जैसे आज वित्न मंत्री जी से हमारे विपक्ष के लोग सवाल तो जवाब देना पड़ेगा मंत्री को, तो ये शुरुवात विधाई का अलग होना और कारेपाली का अलग होना दिखता कहां पर है, अठरा सो बानवे के कानून में, तो ये बात समझ में आ रही, बजट पर बहस करना मतलब एक तरीके से उन्हें जवाब देहिता भी तहें करवाना है, विधान परिशद में राज्यों के अप्रत्यक्ष निर्वाचन के सिद्धान को स्विकार, मतलब अब राज्यों में प्रांत में शुरुवात हो रही है, कि जो प्रांत में गवर्नर है उसकी भी परिशत थी, तो कहा गया कि वहां के जो परिशत के लोग हैं, वो इंडाइरेक्ली चुने जाए, इंडाइरेक्ली का मतलब होता है, कि पूछ भी लिया जाए कि हमारा वाइसराय क्या चाता है, और यहां के लोग जो है उनसे भी थोड़ा सला मशुरा करो, लोग मतलब जो भी बंबई प्रांथ का बड़ा अमीर आदमी होगा, जो भी मुख्य मंत्री होता है, फिर गवर्नर होता है, मुख्य मंत्री निर्णय अपनी मरजी से लेता है, गवर्नर उस पर केवल हामी की बात करता है, तो उत जमाने में ऐसा नहीं था, उस समय पूरा निर्णय कोन लेता था, गवर्नर, और वो केवल सला देते थे, अब यह शुर 1892, बजट पर बहस और दूसरा, राज्यों में हलकी पुल की सरकार बनाने की शुरुवात, पर आता है सबसे बड़ा 1909 का अधीनियम, अब देखना जरा कहानी में प्रश्ट भूमि, 1905 में हमारे देश में एक बहुत बड़ा अंदोलन आ गया, स्वदेशी अंदोलन, पहला अंदोलन था देश का, राश्टी स्तर का बन गया था ये, और भयानक रूप से एक जूटा दिखने लगी, अंग्रेश डर गये कि ये फिर से एक जूट हो रहे हैं, और अगर ऐसे ही तो फिर तो हमारे दिन ज्यादा नहीं रहे, इनको पहले अलग करो, अब पूरी बैठक बैठेगी वाइसराय की, और उन्हें पता चलेगा कि आंदोलन करके एक जूट हो रहे हैं, इन्हें बाटा जाए, धर्म के नाम पर, क्योंकि यहां रंग वाली बात्चित तो थी नह ने, तो इनको पता था कि भारतिय समाज में धर्म के नाम पर और जाती के नाम पर लोग बहुत बटे हुए, रंग का यहां इतना इंपोर्टेंस नहीं है, लोग कह देते कि दो ही तो रंग है, पर यहां जातिया कई तरीके की है, धर्म कई तरीके के, तो अब वह पूरी प नूभव से, 1861 में उनने भारतियों को क्यों शामिल किया, 1857 की सावधानी बरतने के लिए, तो यह सारी प्लानिंग के ता चीजे चल रही है, तो 1909 में पहली बार सामप्रदाइक निर्वाचन की बात्चित शुरू होगी, सामप्रदाइक निर्वाचन का मतलब होगा, जह मुसलिमों का बहुमत हैं, वहां नहीं, जहां मुसलिम अल्प मत में हैं, वहां एक मुसलिम कैंडिडेट ही खड़ा रहेगा, और मत देने का अधिकार केवल, क्या ये बात समझ में आ रही हैं? तो यहां पर सामप्रदाइक निर्वाचन की शुरूवात होती है, इसको नाम दिया जाता है मारले मिंटो, मारले थे सचीव और मिंटो थे वाइस राय, दोनों ने प्लानिंग करके भारत को फिर से अपने अंडर में रखने की प्लानिंग की है, विधान परिशद में सदस्यों को प्रश्न पूछने का और बजट संबद में अपनी राय देने का अधि थोड़ा ओर बेटर हुआ, पहली बार वाइसराय की परिशद में, अब परिशद मतलब समझना, जो तीन लोगों को बुलाया था, वे विधाईका के हिस्से में थे, पर ये पहली बार एक व्यक्ति को मंत्री पद दिया जा रहा है, मतलब इमेजिन करो कि ये पहला मंत्री संदल होगा, जिसमें एक भारतिय मंत्री पद प्राप्त करेगा, उधर क्या था, वो संसद में भारतियों को बुलाया, तीन लोगों को ऐसा समझो, और 1909 में एक भारतिय को मंत्री बना दिया, मतलब कह सकती है, कैबिनेट मिनिस्टर तो वर्ड नहीं कहेंगे, लेकिन पहल करेपालिका में जगा मिली, और क्या नाम था उनका, सचिदानंद सिना, सतेंद्र प्रसाद, सतेंद्र प्रसाद, सतेंद्र प्रसाद, समा जाएंगे, एक महतुपन प्रावदान क्यूंकि 1861 के अधिनियम में विधाइका में शामिल हुआ, और अब कारेपालिका में, जबक इसलिए इसका एक और नाम दिया जाता है समप्रदाइक अवाड़ के निर्माता मारले और मिंटो और इनों ने ही देश में पहली बार ये क्लियर करवाया कि मुस्लिमों के विचार अलग और हिंदूों के विचार अलग है आज के लोग वाटसब उनियोर्सिटी वालों को देश का ज्यादा शोशन मुस्लिमों ने किया, लेकिन वास्तविक रूप में अगर ऐसा होता, तो क्या धेश में क्रांतिया उस समय नहीं हुई होती? क्रांतिया इस बात का प्रमान हैं, कि शोशन की सीमाये ज्यादा कहा रही और कहा पर कम. देखो एक छोटी सी कहानी आ समझना, 1857 की क्रांती में जो सैनिक थे, उन्होंने अपना नेता किसको गोशित किया, बहादुर शाह जफर को, सोचो कि वे लोग बहादुर शाह जफर को सुईकार करने को तयार हैं, लेकिन अंग्रेजों को नहीं, मतलब कोन अच्छा रहा होग ये तो क्लियर हो जाता है, लेकिन हमारी वाटसब उन्यूर्सिटी को लगता है कि किसी तरीके से वो और भी गंदगी फैला सकें, तो भूट डालो राजकरो की नीती, दूसरी बार भारत में कब आये, वाटसब उन्यूर्सिटी के द्वारा, अब यहाँ एक बड़ी इंप तो इनों ने 1857 से लेकर 1900 तक मुस्लिम विरोधी नीती आपनाई, पर फिर उदर कॉंग्रेस बन गई थी, कॉंग्रेस में अधिकतर बंगाल के बुद्ध जीवी, वो हिंदू ते मेकसिमम, अब इनको लगने लगा कि ये हिंदू तो हमारे सर पर बैठ रहा है, फिर उसने क किया किया कि अच्छा, तो जान बूझकर पहले बंगाल का विभाजन, क्योंकि आधे हिंदू का शेत्र तवराधा, मुस्लिम शेत्र जहांच बंगलादेश है, तो इनों ने पूरी प्लानिंग के तहत, जान बूझकर अब मुस्लिमों का सपोर्ट करना शुरू किया, ताक का नाम है, मौन्तेंग्यू चेम्सफोर्ट, अब इसको कई बार कन्फिज होता है, मारले मिंटो छोटा नाम पहले आएगा, मौन्तेंग्यू चेम्सफोर्ट बढ़ा नाम बाद में आएगा, तो 1909, मारले मिंटो, 1919, मौन्तेंग्यू चेम्सफोर्ट, मौन्तेंग्यू सच चेम्स फोर्ड, वाइसराय, भारत में बैठे हो, इन्हों ने इस सामप्रदाइक निर्वाचन को और भी बढ़ा दिया, जो अभी तक हिंदु मुस्लिम तक था, अब उसे सिख, इसाई और आंगल भारतियों तक लेकर आ गए, इसे ये और भी बढ़ाना चाह रहे थे 1935 में, और जातियों तक लाना चाहते थे, कहां तक, जातिया भी लेकर आ रहे थे, 1932 में गांधी जी ने आमरनंशन शुरू कर दिया था, और अमबेट कर जी को बाकी नेताव ने मनाया, कि भई, महत्मा गांधी हमारे देश के लिए जरूरी है, आप उनकी एक बार बात्चित सु लीजे, और फिर गांधी जी के विचारों को मानते हुए, पूना फैक्ट हुआ, जिसमें तय किया गया, कि जो सीटे रहेगी जातियों में, वो आरक्षन या आरक्षित कर दी जाएगी, मतलब 1929 में, 1909 में केवल हिंदू मुस्लिम, 1929 में बाकी धरम भी, और 1935 में क्या प बाट देना चाहते थे, कि कभी ये देश फिर जुड ही ना पाए, एक जुट ना हो पाए, मतलब इनकी केवल इतनी पॉलिसी थी, कि देश में एक जुटा कभी भी न आ सके, वो तो 1932 में गांधी जी और अमबेटकर जी के विचार मिले, और पूना पैक्ट समझोता हो गय चालो कर लो फिर, ठीक है, लाइट गई फिर भी चल रहे हैं, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, इधर ध्यान देंगे अब, तो 1919 का भारत शाचन अधिनियम, शिक्षा संपत्ति करके आधार पर वो देने का अधिकार, बड़ा इंपॉर्टेन, पहली बार राज्य की सरक सारे चुनी जा रही है, पर चुन्ने का अधिकार सार्वो भौमिक नहीं है, बल्कि आपके एजुकेशन अगर है, तो ओड देने का अधिकार रहेगा, पैसा है, आपके पास संपत्ति है, टेक्स देते हो, तो अधिकार मिलेगा, या फिर आप कोई बहुत अमीर आदमी है, तो आपको अधिकार मिल सकता है तो भले ही ठीक है भई लेकिन पहली चुनी हुई सरकार राज्य में बनने जा रही थी कब 1919 में अब देखो जब सरकार चुनी हुई होगी न तो वो कहेगी कि मैंने इतनी मेहनत की हमारे जितने वोटर्स थे सबको मैंने मनाया और उनसे मैंने वादे किये कि मैं तुम्हारे वादे पूरे करूगा तो मुझे आप पूरी तरह से कारवाई करने के अधिकार दोगे लेकिन इन्होंने क्या किया कि बोले राज्य में भली सरकार चुनी जाएगी लेकिन सारे अधिकार उस सरकार के पास यहां भी द्वेच शाशन लेकर आ विशय और जो गवर्नर लेगा वो आरक्षित विशय इसका जीवन तुधारन अगर देखा जाए तो हम दिल्ली सरकार को देख सकते हैं। एक नई व्यवस्ता बनाई गई शुरुवाती व्यवस्ता है लेकिन पहली बार किसी देश के राज्य में क्या होगा चुनाव होगा और चुनाव से चुनीवी सरकार बनेगी। नहीं मिले हैं। दूसरा UPSC के गठन का प्रावधान। पर UPSC डाइरेक नहीं बनी फिर 1900 UPSC को सव साल होने वाले हैं। 23 और 3 साल के बाद UPSC अपनी सवी वर्षगाड अब देखो इसका मतलब क्या हुआ। और फिर भारतिय लोग यही पर दिल्ली से परिक्षा दे सकते थे। तो 1926 से UPSC ने काम करना शुरू किया है। राज्यो का बजट पहली बार केंद्र से अलग। मतलब केंद्र का अपना बजट है और राज्य का अपना बजट है जो इसके पहले नहीं था। प्रांतिय विधान मंडल में 12 शाशन। कुछ विशय गवर्नर के पास है और कुछ विशय चुनी हुई सरकार के पास। तो 1919 में 3-4 बड़ी बाते। पहला तामप्रदाइक निर्वाचन को बढ़ा दिया गया। दूसरा प्रत्यक्ष चुनाव हो रहे है। हाँ चुनाव में वोट का अधिकार सब के पास। कुछ ही लोगों के पास है। और विशय में दो प्रकार के विशय आरक्षी तोर। इसलिए कैसी सरकार। आंशिक उत्तरदाई सरकार। UPSC ने एक सवाल पूछ लिया था विशय के बटवारे का। अब देखो, मेरी साब से उसको कौमन सेंसे हल करिये। कौन से विशय दिये होंगे उन लोगों को, Britishers ने, जो महतुपुर नहीं होंगे। जैसे साफ सपाई कर लेंगे गली में, बिजली का बिल और सब चीजे मिल रही की नहीं मिल रही। हलके पुल के विशय दिये होंगे। पर जो बड़े विशय होंगे, वो किसके पास रखे होंगे। गवर्णर के पास। प्रांतों को जो विशय प्रदान किये गए थे उनपुन, ट्रांसपर और आरक्षित विशय में बाटा गया। हस्तांतरित विशय का शाषन जो गवर्णर के हाथ में होगा लेकिन निर्वाचित सरकार के माध्यम से। गवर्णर इन विशय पर अपनी परिशद विधाई का की सायता से नियम बनाएगा। वह आरक्षित विशय के संबन में शक्तिया गवर्णर के पास हैं। किन्तु इस विशय पर वो कारेपालिका की सायता से नियम नहीं बनाता था, बल्कि अपनी मर्जी से, और फिर वो कानून आया, जो भारत का सबसे बड़ा, अब मुझे एक बात बताओ, इनको अगर कोई बता देता कि तुम्हारे दिन ज्यादा रहे नहीं, तो क्या वो कानू बड़ा बनाते की छोटा, इतना बड़ा कानून क्या दिमाग लेकर बना रही है, इनको लग रहा है कि भारत अब आजाद जल्दी, मतलब इनके दिमाग में 1980 से पहले हम भारत को आजाद करने वाले, इसलिए तो 1935 का इतना बड़ा कानून पारित करके भेजा, पर उनको य पिनाम या उनकी सारी चीजे वो भारती अपने अनुसार बदलने वाले होंगे, उनको पता होता कि 12 वर्ष में देश आजाद हो जाएगा, तो 1909, 1929 के कानून इतने बड़े नहीं थे, फिर 1935 का इतना बड़ा कानून लाते ही नहीं, वैसे इस कानून को बनाने में बहुत उन्होंने 1942-43 में मानी, और जब तक 1942-43 आया तो गांधी जी ने कह दिया, अब हम वो बाते मानने वाले, वो बहुत पुरानी बाते हैं, जो अब हम स्विकार करने को तयार नहीं है, अखिल भारतीय संग की स्थापना, ये बहुत नया वर्ठा, कहा कि पूरा जो देश है, वो एक संग है, वो एक राष्ट है, जिसमें दो तरीके के लोग है, एक जो डाइरेकली सरकार मतलब ब्रिटिश प्रांत के रूप में हैं, और एक जो देशी रियासत के रूप में, लिखित रूप से पहली बार केंद्रो राज्य के बीच, शक्ती का बटवारा, प्रांतो में द्वेद शाषन की समाप्ती, मतलब वो जो बटवारा था, पता चला कि बार बार मुख्य मंत्री राज्यपाल को विधान सभा में गालिया दे रहा है, तो पिर उन्हें का भई इसमें जगडे बढ़ रहे हैं मुख्य मंत्री और गवर्णर के, तो हमने क्या किया, वो द्वेद शाषन समाप्त और पूरा जिम्मेदारी किसको दे दी, राज्य सरकार को है, और केंद्र में द्वेद शाषन, पर केंद्र में अब दो प्रकार के लोग हो गए, वाइस राय को कुछ विशय दे दिये गए, जो बड़े-बड़े होंगे, और बचे हुए केंद्र विधाई का, मतलब वहाँ पर भी अब केंद्र सरकार बनने लग गई, प्रांतों में उत्तरदाई सरकार, उत्तरदाई वड़े क्यों कह रहे अब हम, अब पूरे विशय उनी के पास है, प्रांतों में द्वी सदनिय विधाई का, मतलब प्रांत में एक विधान सभा होगी और एक विधान परिशत पर सभी लोगों ने बनाया नहीं था। और ये पहला सबसे बड़ा लिखित कानून था जिसमें पहली बार केंद्र और राज्य के बीच शक्ती का विभाजन इस पश्ट रूप से किया गया था। ये यहां पहुचेगी। कुछ तो लॉजिक लगाते तो निन्यानवे वर्ष का कोई ऐसा प्रावधान नहीं है। बकवास है वो। वाइसराय केंद्र का जबकि राज्यों के गवर्णर को राज्य का सवेधानिक प्रमुख घोशित हुआ। मतलब अब जो भी वाइसराय या गवर्णर हैं उनके निर्णय अंतिम होंगे। लेकिन वे निर्णय किनकी सलह से लेंगे और उनके अनुसार काम करेंगे। उस पर हमारा कोई कंट्रोल भारत पर ब्रिटिश संप्रभूता पूरी तरसें और भारत और पाकिस्तान नामक दो संप्रभूर राज्यों का गठन होगा। मतलब देश आजाद तो होगा लेकिन बटवारे के ताथ। अब कल्पना करो कि ये माहोल कितना भयानक है। खुशी मनाए हैं कि गम आजादी की खुशी ने बटवारे का गम भी लाया है। मतलब एक तरब तो लोग बहुत बड़ी संख्या में 10 लाक से ज्यादा लोगों का केवल और केवल एक जगह से दूसरी जगह पलायनी कोई साधारन आकड़ा नहीं है। विश्व के इतिहास में पहली बार इतना बड़ा पलायन और उससे भी ज्यादा लोगों की हत्या है। इमेजिन करो कि इस पूरे परिप्रेक्ष में वो सविधान सभा ये निर्नय ले रही है कि उन्हें देश कैसा बनाना है। वो जिन लोगों के लिए निर्नय ले रही वो कतले आम में लगे हुए। और तब एक महान शक्स कहता है कि तुम जानो तुमें कैसा देश चाहिए लेकिन मैं वर्तमान में मेरे नागरीकों को ऐसे तो मरने नहीं दूगा। उसका कारण था क्योंकि 1947 में जब आजादी की घोशना होती है तो वो जो ब्रिटिस सैनिक था वो अपनी जान ले अंदर क्यों जाए। क्योंकि उसको तो वैसे भी भारतिय नफरत करते थे। तो उसने कहा जो हो रहा है मैं कंट्रोल नहीं कर सकता। तब वो शक्स केवल एक लकडी लेकर चल रहा है और लोग उसको देखकर अपनी तलवारे फेक रहे हैं। वो कोई महान और साधारन सा व्यक्तित्व वाला नहीं। सच में एक अदभुत व्यक्तित्व का धनी होगा जो ऐसी परिस्तिती में भी लोगों को शांत करने की हिम्मत जुटा पाता है। चोडवांदोलन में आमरन अंशन किया न तो भयानक रूप से गांधी जी की तबियत खराब हो गई थी। इतनी भयानक कि लग रहा था कि गांधी जी चल जाएंगे और चडचिल हर दिन यही पूस्ता था फोन लगा कर क्या गांधी जी निकल गए है। तो चडचिल ने क्या आरोप लगाया था। ध्यान से देखो गांधी जी के पानी में गुलकोस तो नहीं मिला है। पर आपको सुनकर अचरजोगा जब गांधी जी इकिस दिन का उपवास कर रहे थे तो लगभग ग्यारवे दिन से लेकर उन्निस वे दिन तक चडचिल की इतनी भयानक तबियत खराब होई थी कि चडचिल की मृत्यू नजदीक पहुच गई थे। डॉक्तरों ने चडचिल से कहां कि आपका बचना इसी चमतकार से कम नहीं है। और अदभुत बात यह है कि गांधी जी जो उन्निस वे दिन तक पीडित रहें, बीस वे दिन से गांधी जी में वही तेज आ गया बले उन्होंने खाना नहीं खाया था। मतलब यह सोचो कि वह व्यक्ती का दुखी होना कितने दूर तक प्रभाव डाल सकता है। यह कोई साधारन सी बात तो नहीं रही होगी। तो गांधी जी के बारे भली वाटसव इनियर्सिटिया कुछ भी कहे, वो शक्स ऐसे थे जिनके कलपना वर्तमान के जगत में करना ना मुनकिन है। तो 1947 का अधिनियम पारित होता है और फाइनली देश के लोगों कोई अधिकार मिलता है कि अब वो अपने देश की बागडोर संभाले। लेकिन अब सवाल यह है कि बागडोर संभाले कैसे। अब यह समभालने वाले लोग वही जो नेता थे पहले से, तो उसको भी अब हमें समझना है। तो एक बार समरी देख लेते हैं, फिर थोड़ा सा कोई ब्रेक की जुरुवत तो नहीं ही न। नहीं साड़े बारा, पांच घंटे तो खीचना ही पड़ेगा पहला। अगर यह पांच घंटे नहीं हुआ, तो फिर अगले पांच घंटे तकलीब दायक जाएंगे। मतलब देखो निर्नय लिया है, युद्ध शुरू हो चुका है, अब यहां से दो ही चीज़ हो सकती है, या तो वीरगती या विजयरत, तीसरा कोई विकल्प नहीं है। देखो, एक चोटी जी बात फिर बता दू, कई बार ये सवाल खड़ा होता है कि भगवान कृष्ण जो मतुरा चोड़कर द्वारी का बसाते हैं, और केवल इसले द्वारी का बसाते हैं, क्योंकि वो अपने रिष्टेदारों के साथ युद्ध करना, क्योंकि उनका जो ए द्वार का बसा दी, महा भारत में अरजुन कह रहा है, मुझे ये युद्ध करना, कि इनको मार रहा हूँ मैं, अपने ही लोगों को, और अगर मैं जीत भी गया, तो मैं किन के लिए शाशन करूगा, और इसमें बहुत सारे लोग मरेंगे, तो क्रिश्न भगवान क्या कहते हैं, तुम्हें तो युद्ध, और तब तक मैं तुम्हें समझाओगा, जब तक तुम्हें युद्ध के लिए तयार, तो उनसे सवाल पूछा गया, उपर, कि भई, आपने तो जब चाहा तब चले गया, रन भूमी चोड़ कर चले गया, तो आपने अरजुन को जाने से क् रोका, तुम्हें जवाब दिया, मैंने युद्ध के पुर्व ही अपने रन्चोड का निर्ने ले लिया था, पर अरजुन मैदान में आकर रन्चोड की बात करें, वो स्विकार नहीं है, तो या तो पहले ही तय कर लेते कि हमें क्लास नहीं करनी है, पर एक बार क्लास के अ या तो वीरगती या वीजयरत, लेकिन तीसरा कोई तरीका नहीं है, तो वापिस आये, अब एक सम्री देख लेते हैं, अभी हमने देखा टर्मिनोलोजी, ठीक है, और उसके बाद हमने एक देखा हिस्टोरिकल बेग्राउं, तो मुझे आप लोग कुछ बताते चलेंगे, पहली बार कमपनी की मोनोपोली को चोट कब लगे, 1813, पूरी तरह से, 1833, किस कानून ने ये तय किया था, कि अब हम भारतियों पर और शाशन या देशी रियासतों को कबजे में नहीं लेंगे, 1888, किस कानून में ये इस्पच्ट कर दिया था, कि अब ये जो शेत्र है, जो कमपनी का है, लेकिन अब वो शेत्र किसका रहेगा, ब्रिटिश का, कोन सा कानून, 1700, पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में ये इस्पच्ट रूप से ना सही, इंडाइरेक्ली बता दिया था, कि ये ब्रिटिश अधिपत्य का शेत्र रहेगा, अब हम पढ़ने जा रहे हैं सविधान का निर्मान, सविधान का निर्मान कोई साधारन प्रक्रिया नहीं है, तीन साल तक चली लगभग, तो सबसे पहले सविधान, ये शब्द थोड़ा समझना पढ़ेगा, कि भई, ये निर्मान वाले दिमाग में कब से आने लगे, तो सबसे पहले 1934 में एक व्यक्ति आते हैं, M.N. Roy, और वो कहते हैं कि सविधान का निर्मान किनके द्वारा होना चाहिए हैं, भारतियों के द्वारा, फिर इसे कॉंग्रेस अपने मुख्य लक्ष के रूप में, अगस्त प्रस्ताव के रूप में सुईकार करती है, लेकिन वास्तविक रूप में यह अंतिम तप सुईकार होता है, जब 1947 के अधिनियम में लिखा जाता है, कि देश का सविधान, पाकिस्तान का, पाकिस्तान की विधान परिशत सभा जो भी करेगी, और भारत का सविधान, भारत की केंदरिय विधान सभा जो है, वो निर्मान करेगी. तो पहली मांग 1934 में वाम पंथी वाम पंथी इसले कहते हैं नए विचारों के थे समर्थत 1935 में कॉंग्रेस द्वारा पहली बार उपचारिक रूप से सविधान सभा की मांग 1940 के अगस्त प्रस्ताव के माध्यम से ब्रिटिश सरकार ने इस मांग को सुईकार किया था तो अगस्त प्रस्ताव कॉंग्रेस का नहीं बलकि ब्रिटिश सरकार ने सुईकार किया 1942 में क्याबिनेट मिशन द्वारा दो सविधान सबाओ के मुस्लिम लीग की मांग को स्विकार कर लिया था पर फिर भी क्याबिनेट मिशन के स्विकृक्ति मिल चुकी थी क्याबिनेट मिशन में तीन लोग थें पैंथिक, लॉरेंस, सरिस्टेफोर्ड, क्रिप्स और अलेक्जेंडर भारत में सविधान सुधारो की रूप लेखा केंद्र में अस्थाई सरकार की स्थापना और इस्थाई सरकार इसलिए क्योंकि जब तक सविधान नहीं बनता, तब तक एक सरकार का होना बहुत जरूरी हैं। लेकिन अप्रतियक्ष रूप से प्रती दस लाख व्यक्तियों पर एक प्रती निधी चुने जाने की व्यवस्ता। देशी रियासतों से भी इस आधार पर प्रती निधी मनोनित करने की व्यवस्ता। मतलब देसी रियासत, देसी रियासतें जो डाइरेक राजा के कंट्रोल में थी, ऐसी रियासतों से भी लोग भेजे जाएंगे, अब इमेजिन करो, ये बहुत चमतकारिक बात कैसे है, एक राजा से हम क्या पोल रहे हैं, कि हम एक लोकतांतरिक सरकार बनाना चाहते तो अपने लोग भेजो, मलब राजा जे हम क्या उम्मीद कर रहे हैं, कि हम तुमारा राजपाट छिनना चाहते हैं, तुम अपने लोग भेजो, तो ये कोई साधारन सी बात ने, और राजा कह रहा है कि ठीक है, मैं भेजता हू, उसका कारण है, पटेल सहाब, या उसका कारण है, सभ कोई भी देशी रियासत का राजा, या तो भारत में जाएं, पाकिस्तान में, या सोयम अलग भी रह सकता है, तीन लोगों ने बहुत मदद की देश को सच में एक जुट करने में, उसमें सबसे पहले थे सरदार वल्लभाई पटेल, दूसरे थे पटियाला के महा राजा, औ कई सारे जो राजा थे, वो पटेल साहब की बात नहीं मानते थे, लेकिन क्योंकि वो माउन बेटेन कोई साधारन वेक्ती नहीं थे, वह भी ब्रिटिश परिवार से ही रिष्टा रखते थे, तो वो जानते थे कि माउन बेटेन की बात इसले भी माननी चाहिए, क्योंकि व तहां जहां पर हमारी देश के राजा किसी से अच्छा व्यवार रखते दे तो वो थे पटियाला के महाराजा, इन तीनों ही लोगों ने अलग-लग रियासतों को मनाने की कोशिश की, बस एक रियासत जो थी उसने अपने प्रतिनी दी नहीं भेजे, वो थी हैदराबाद की र हम कह सकते हैं जम्मू कश्मिर वाला मामला पहली जिदा, पर हैदराबाद का निजाम 1948 में जाकर साइन करता है, तो किस रियासत के प्रतिनी दी नहीं थे, हैदराबाद के, योजना के आधार पर दिसंबर 1946 में प्रांतिय विधाईका के चुना हुए, प्रांतिय विधाईक कर मुस्लिम लीग का सविधान सभा के बहिशकार का निर्न है, तो अभी सविधान सभा बनी नहीं, अभी तो क्या हुए है, राज्यों के चुनाव हो गए, फिर सविधान सभा का अंतिम गठन, क्योंकि अब वो अलग राकारवाई की मांग करेंगे, बहुत सारी चीजे कॉंग्रेसी जीती थे, ये 324 शाय शुरुवात के ही हैं, फिर बदलेंगे, 89 सदस्य कहां से हैं, देशी रियासत्य, हैदराबाद एक ऐसी रियासत्य जिसके प्रतिनिदी सविधान सभा में सम्मिलित नहीं थे, 299 अंतिम सदस्य थे, जिसमें देशी रियासत्य थे 70 और ब अब वापी जाते हैं, भारतिय स्वतंत्रत आधिनियम 1947 द्वारा सविधान सभा की स्तती में दो बड़े परिवर्तन, सविधान सभा को पूरी तरह से, ये शब्द का मतलब क्या हुआ, कि सविधान के निर्मान में ब्रिटिश या ब्रिटेन के किसी भी प्रकार के देप को सुईकार नहीं किया गया है, ये सविधान पूर्ण रूप से भारतियों ने अपनी मर्जी से निर्मित किया है, सविधान सभा भारत की केंद्रिय विधाई का भी बन गई, मतलब वो दो काम कर रही हैं, वो सविधान का निर्मान भी करेगी, और वर्तमान में देश को चलाने के लिए संसद का भी काम करेगी, मतलब उसकी जिम्मेदारिया कितनी हैं, दो, पहली जिम्मेदारी सविधान, सभा की मतलब सविधान निर्मान की, और दूसरी जिम्मेदारी है देश को चलाने के लिए संसद या विधाईका का काम करने की, पर ये सभा कैसी हैं सम प्रभू है इस पर किसी का ओर कोई नियंत्रन नहीं है सविधान सभा की कार्य प्रनाली में सबसे पहले जो अइस्थाई अध्यक्ष चुने गए उमर के आधार पर सत्चिदानन सिना पर पर्मनेन अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंदर प्रसाथ सविधान सभा के वो वेक्टी रहेंगे जो पूरी सविधान सभा की कार्य प्रनाली को देखरे करेंगे डॉक्टर एच सी मुखर जी तथा वीटी कृष्णमाचारी सभा के उपाध्यक्ष है दो उपाध्यक्ष है सविधान सभा की कार्य प्रनाली का मूल उदेश प्रस्ताव पर आ कि हम किस प्रकार का सविधान बनाना चाहते हैं। 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवालार नहरू द्वारा सविधान सभा में प्रस्तुत। और 22 जन्वरी दिसंबर से लेकर 22 जन्वरी ज्यादा दिन नहीं हुए हैं। 1947 को स्विकृत। मतलब आजादी से पहले ही हमारे सविधान के निर्मान की रूप रेखा तय हो गई थी। क्योंकि घोशित कर दिया गया था कि हम भारत को जल्द ही आजाद करने वाले हैं। उद्देश प्रस्तावने आगे चलकर हमारे सविधान में किस जगह पर सेट अप कर दिया गया उसे हैं। प्रिम्बल के रूप में उद्देश शिका के रूप में। तो सबसे पहली बात सचिदानन सिना अस्थाई अध्यक्ष, रौजेंद्र प्रसाथ पर्मनेंट अध्यक्ष, 13 दिसंबर 1946 को उद्देश शिका या एक तरीके से उद्देश प्रस्तावाता हैं जिसको बाद में हमारे सविधान में उद्देश शिका के रूप में सुईका किया जाता है, फिर एक विचारक है ग्रेंविल ओस्टीन, इन्होंने हमारे सविधान सभा पर रिसर्च की और उन्हें कहां कि भारत के सविधान सभा ने जब काम किये तो तीन सिद्धानतों का पालन किया, पहला था स्तर्व सम्मती, इस शब्द का मतलब समझेंगे, वह सर्व सम्मती का निरनय होता था, मतलब तब तक कोई बात लागू नहीं होगी, जब तक की सविधान सभा के, सभी लोग उसमें शामिल न हो जाए, दूसरा समायोजन, समायोजन को अंग्रेजी में कहेंगे, अकोमोडेशन, मान लिजे कि किसी भी प्रस्ताव पर खड़ा हो जाए, तो उनकी बात भी सुनेंगे, दूसरे की बात भी सुनेंगे, और कोई मध्य का मार्ग निकालेंगे, और तीसरा परिवर्तन के साथ चयन, किसी भी दूसरे देश से, किसी भी ब्रिटिश कानून से, चीजे as it is उठाई, नहीं गई हैं, बलकि पहले देश की आवश्चक्ताव के अनरूप उसमें बदलाव किया गया, और फिर उसे सविधान में जग दी गई, जैसे हमने देखा, कि हम ना तो शुद्धरूप से संगात्मक है, ना एकात्मक है, ना हम गनतांत्रीक है, शुद्धरूप से ना ही, लोकतांत्रीक है, तो ये सब सम्मती, सविधान सभा का दृष्टीकों मुख्यता सर्व सम्मती के सिद्धान पर आधारित था, तर्व सम्मती से तात्परे की जो भी निर्ने लिये जाए, वे या तो एकमत से लिये जाए या लगभग, एकमत से, समायोजन से तात्परे दो परस परविरोधी समझे जान से ग्रहन किया गया इस प्रकार सविधान सभा के सदस्यों का दृष्टी कोन कुछ विशयों के संबन में परिवर्तन के साथ चैन के सिद्धान पर आधारित था उन्होंने विदेशी सविधानों से ले विभिन आधर्श और सिद्धानतों का क्या किया भारतिय करन मतलब हमार देश के अनुरूप बनाया भारतिय सविधान की कार्य प्रनाली पर एक संग्शिप्ट इपनी पूछा गया दा अब इसमें कई प्रकार की कमीटिया थी ये यूपी असी प्रिलिम्स में जोड़ी बनाने में फेवरेट सवाल है तो समीतिया कैसे याद करनी है तो प्रती दिन सुबह खाना खाने से पहले इने पढ़ना है 15-20 दिन के बाद ये हमेशा के लिए याद हो जाएगी संग्शक्ति समीति जवालार नहरूस के अध्यक्षते प्रांतिय सविधान समीति सर्दार वल्लब भाई पतेर प्रारूप समीति डॉक्टर बियारम बेटकर राज्यों क अल्प संक्यक और आदिवासी समीति ये पिछली बार आया हुआ सवाल था सविधान निर्माताओं को प्राभावित करने वाले कारत देखो जब सविधान का निर्मान हो रहा था तो सविधान निर्मान करते समय कई ऐसे लोग भी थें जो कई परटिकुलर विचारधारा से पीडित थे जैसे जवाल लार नेहरू साती साथ उनके समकक्ष के कई सारे नेता समाजवादी विचारों से प्रभावित थे गांधी वाद से भी वो बहुत ज्यादा प्रभावित थे कई उदारवादी नेता भी थे उदारवादी का मतलब मूल अधिकारों को देने वाले नागरीक स्वतंत्रता की बात करने वाले नागरीक अधिकारों की और कुछ ऐसे भी नेत्रत्व करने वाले लोग थे जिने लगता था कि हमारे देश में ज्यादा से ज्यादा सरकार की भूमिका को बड़ा किया जाए जैसे सुबाद चंद्रबोश तो नहीं रहे लेकिन उनके भी तो कुछ समर्तक थे और सुबाद चंद्रबोश का क्या मानना था कि देश जब आजाद हो तो 20 वर्शों तक देश में समाजवाद रहे क्योंकि वो जानते थे कि अगर गरीबी बेरोजगारी बड़ी-बड़ी समस्याओं से लड़ना है तो पूरी संपत्ती पर सरकार का कबजा होगा तो सरकार बड़िया निर्णय ले पाएगी तो कई अलग-लग विचारधारा के लोग इसमें रहे सबसे पह जानसबा के सदस्यों का व्यक्तित्व और विचारधारा विभिन्न देशों के सविधानों के अनुभव जैसे अमेरिका का सविधान बड़ा अच्छा लेकिन आज भी अमेरिका की विधाईका और कारेपालिका में जमती नहीं है बिटेन का सविधान बहुत अच्छा लेक चोड़ते चले गए भारतिय सविधान निर्माताओं को प्रभावित करने वाले तीन प्रमुक विचार थें जिन पर पूरी सविधान सभा एकमत थी समाजवात की स्थापना राज्य की तुलना में केंद्र को अधिक क्यों शक्तिशाली बनाना चाह रहे क्योंकि उस समय निर्पेक्षदा स्वतंत्रता इत्यादी संकल्पनाओं के लिए तयार थे लेकिन जैसे पंत निर्पेक्षदा उन्होंने इस पश्रूप से वड़नित उस समय नहीं की ते लेकिन उनके दिमाग में ये पॉइंट था नेहरु जी ने जवाब दिया था पूछा गया था कि दिमेका ऐसा राष्ट बनाना चाहते हैं जहां सभी धर्म का बराबरी का सम्मान होगा तो ये लोग थे जिनका प्रभाव सविधान पर बहुत ज्यादा हुआ गांधिवादी विचारधारा समाजवादी विचारधारा उदारवादी विचारधारा और यूनिफाइड पिछडे वर्गों के उद्थान में हम डॉक्टर भीमरा अंबेटकरजी का नाम भी शामिल करेंगे व्यक्तिगत स्वतंद्रतान नीती निर्देशक तत्वों के माध्यम से ग्रामीन और कुटिर उद्ध्यों क्योंकि उनका आन कहना था कि उपर से नीचे विकास प्रसारि होता है और यह ज्यादा सही कंसेप्ट माना जाता है समाजवादी विचारधरा राज्य के नीती निर्देशक तत्वों के रूप में समाजवादी अउधारना के प्रमान सामाजिक आर्थिक राजनितिक न्याय पर आधारित सामाजिक व्यवस्ता राजनितिक तो कम लेकिन सामाजिक और आर्थिक न्याय उत्पादन और वित्रन के साधनों पर समान वित्रन मतलब हमारे देश में कोई एक व्यक्ति ही अमीर होता चला जाए और बाकी प्रजा गरीब हो तो ये ठीक नहीं होगा लगबक सभी को बराबरी में संसाधन मिलने चाहिए भारतिय सविधान पर सबसे अधिक प्रभा उदारवादी दृष्टी कोन का राज इसके प्रमान है हमने बहुत सारे मूल अधिकार दिये आर्टीकल 12 से लेकर 35 तक हमने धार्मिक स्वतंतरता को स्विकार किया इसका दूसरा बड़ा प्रमान है पंथ निर्पेक्षता तीसरा हमने समान न्याय के लिए कई प्रकार के प्रावधान 325 कानून के समक्षमता और वयस्क मताधिकार जैसी बातों को हम लेकर आए हैं ये सारी चीजे उस समय किस विचारधारा की थी उदारवादी विचारधारा सबसे प्रबल समर तक सरदार पटेल राष्ट की एक तावर अखंडता के लिए वो सारे प्रयास किये जाए जिसके बलबूते देश में पुनह बटवारे जैसी स्तती निर्मित और इसलिए हमारे आर्टिकल एक में क्या लिख दिया कि हम भले ही संग हैं लेकिन दुनिया मे ऐसा संग कभी बना जिसमें सबसे बड़ी शर्त डाल दी कि संग की काईयों को अलग होने का अधिकार नहीं होगा भारत की सविधान सबा ने कितने देशों के सविधान का दिन किया 60 न केवल उनके सविधानिक प्रावधानों का बलकि उन देशों की परिस्तिति और भारतिय परिस्तितियों का भारत का सविधान बनाने में दो वर्ष 11 महिने 18 दिन सविधान बनाने में लगबग 64 लाक रुपय खड़ चुए, डॉक्टर अंबेटकर ने सविधान सभा में 4 नवंबर 1948 को सविधान का अंतिम प्रारू पेश किया, जो 26 नवंबर 1949 को फाइनली कन्फम हुआ, इस बार सविधान पहली बार पढ़ा गया, सभा में इस पर 5 दिन तक बहस हुई, सविधान पर दूसरी बार बहस 15 नवंबर 1948 से शुरू हुआ, इसमें सविधान पर खंडवार अलग-अलग सेगमेंट जैसी बहस हुई, 17 अक्टूबर 1949 तक चला, और इस अउधी में कम से कम कितने संचोधन किये गए, 7,653, इसका मतलब कि बनने के बाद भी बहुत बार उसमें बदलाओ किये गए, और फाइनल सवरूप फिर आता, आया, 26 नवंबर 1949, सविधान पर तीसरी बार 14 नवंबर 1949 में विचार शुरू हुआ, लेकिन इस समय ज्यादा नहीं अब क्योंकि सारा कुछ काम हो चुका था, सविधान के प्रारूप प्रस्ताव को 26 नवंबर 1949 को पारित कर, घोशित कर दिया गया, इस पर अध्यक्ष और सदस्यों के हस्ताक्षर किये गए, जिसमें कुल यहां लिखा है सही, 299 सदस्यों में से कितने लोग थे हैं, तो कुछ तो बीमार होंगे, कुछ मर गए होंगे, कुछ लोग नहीं आये होंगे, तो फाइनली कितने लोगों के साइन हैं, 284 लोगों के, तो यह हैं भारतिय सविधान के निर्मान की तीन वडशों की कहानी, अब हैं भारतिय सविधान के सोर्स। भारतिय सविधान के सोर्स की अगर बात करें। सबसे बड़ा सोर्स। भारत शाशन अधिनियम 1935। बहुत सारे प्राउधान इससे लिये गए। दूसरा सोर्स अगर हम कहें तो देखो भी कही न कही पार्लियामेंटरी सिस्टम हमने कहां से लिया है। तो हमारे सविधान में बहुत सी बाते बृतेन जैसी होगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल वही अमेरिका, इसके साथ साथ दक्षिन अफरीका, कनाडा, आयरलेन, कई सारे सविधानों ने हमें प्रभावित किया है। तो भारत शाषन अदिनियम से क्या-क्या लिया गया। पहली संगिय व्यवस्ता क्यों उन्होंने ही तो लिखा था। भारत अब एक संग के रूप में। फिर न्यायपाली का काफी एकी कृत न्यायपाली का का वर्णन 1935 में आपात कालीन उपबंध राज्यपाल का कार्यकाल UPSC और एड्मिनिस्ट्रेटिव जानकारिया। ब्रिटेन से पार्लियामेंटरी सिस्टम, विधी का शाषन, विधाई, प्रक्रिया, एकल, नागरिक्ता, क्याबिनेट सिस्टम, परमादेश लेक, संसधिय और बाई केमरल लेजिस्लेशन। यहां एक बड़ी बात। विधी का शाषन और विधी द्वारा शाषन, देखो द्वारा का मतलब होता है परिस्तिती के अनुसार और विधी का मतलब होता है जो कैदिया वही अंतिम रहेगा। तो हमने जो बाते देखी वो ब्रिटेन से यह वाली मेंली संसधिय शाषन प्रनाली। अमेरिका से हमने लिया है फंडामेंटल राइट्स न्याय पाली का की क्यूकि ब्रिटेन में न्याय पाली का स्वतंत्र नहीं है। न्यायिक पुनराव लोकन उपराष्टपती का पद सर्वोच्य न्यायले उरुच्य न्यायले के न्याय धिशो को पद से हटाने की प्रक्रिया और राष्टपती पर महाभियो। कनाडा के सविधान से हमने सीखा केंद्र को ज्यादा मजबूत कैसे बनाएं। सुप्रिम कोट को एक परामर्शी न्यायले के रूप में भी उपयोग किया जाएगा। आयरलेन के सविधान से सबसे इंपोर्टेन नीती निर्देशक तत्व राष्टपती के निर्वाचन की पद्धती और राज्यसभा के सदस्यों का नामांकर। फ्रांस के सविधान से सबसे important शब्द आया गंतंत्र, स्वतंत्रता, सम्ता और बंदूता वैसे फ्रांस की क्रांती का यह परिनाम माना भी जाता है। दिसंबर 1930 में कॉंग्रेस का कोन सी नदी दिसंबर में शुरू हुआ था, पंडि जवाला नेरू की अध्यक्षता हुई थी उस समय, और उस समय पूर्ण प्रस्ताव पारित करके 26 जन्वरी 1931 को celebrate किया था इन लोगों ने complete independence day, और इसी दिन पूर्ण स्वाधिंता राष्टवादिया अंदोलन का केंद्रिय लक्ष मतलब यही लक्ष के लिए अपूरी कॉंग्रेस काम करेगी ऐसा तय हुआ था। 26 नवंबर 1949 को अपनाए गए सविधान में 395 आर्टीकल आठ अनुसूचिया और प्रस्तावना। अब अनुसूचिया कितनी हो गई हैं। 12 अनुसूचिया सविधान की प्रमुक विशेष्टाई। देखो कुछ हो ना हो एक चीश तो है कि हमारा सविधान दुनिया का सबसे बड़ा सविधान बन गया। उसके दो बड़े कारण हैं। हमने हर चीज को इसपश्ट करने की कोशिश की शक्ती का विभाजन हो, शक्ती का प्रथक करन हो, यहां तक की पंचायतों का भी वर्नन हमारे सविधान में हैं। जो कि शायत किसी सविधान में लोकल गवर्मेंट का वर्नन न मिले। ठीक है वो बात में चोड़ा गया लेकिन फिर भी यूनिक कैरेक्टर के रूप में है। तो सबसे पहला है तो विश्व का सबसे लंबा सविधान वो भी लिखित विभिन देशों से ग्रहन किया गया संशोधन की कठोर और लचिली प्रक्रिया। दो प्रकार से, सविधान में संशोधन दो प्रकार से हो सकता है, दो तीहाई लोक लोक सभाकें, और दो तीहाई लोक राज्य सभाकें, तो यह सिंपल है, इतना कठिन नहीं है, लेकिन कठोर का मतलब हुआ, दो तीहाई लोक लोक सभाकें, दो तीहाई लोक राज्य सभाकें, और 50 प्रतिशत राज्यों की अनुमती देखो दो तीहाई कठिन इसले नहीं कह रहे है क्योंकि कई देशों में जैसे अमेरिका में संशोधन के लिए कितने बहुमत की जुरुवत हैं तीन चौथाई बहुत कठिन हो जाता है तीन चौथाई बहुमत प्राप्त करना इसले हम क अन्याय पाली का ये हमारे सविधान में हमने शामिल किया है मूल अधिकार नीती निर्देशक तत्व के साथ मूल करतव कई देश के सविधानों में fundamental rights ही नहीं है कई देशों के सविधानों में fundamental duties ही नहीं है हमारे सविधान में सब दे दिया है केंद्र राज्य संबंदों क का डिसीजन उनका वर्नन स्तार्वभोमिक वयस्क मता अधिकार एकल नागरिक्ता आपात कालिन प्रोवीजन लोकल गवर्मेंड को भी जग पिछडा वर्ग अनुसुचित जाती जन्जातियों के लिए विशेश प्रोवीजन्स भी किये गए हैं फिर भारतिय सविधान में तो ध्यान से समझना सविधान बाटा गया है कई भागों में और भाग बाटे गए हैं कई अनुचेदों में मतलब सविधान एक किताब भाग उसका यूनिट और यूनिट के अंतरगत कई प्रकार के आर्टीकल पर अनुसुचिया एक तरीके का टेबल है जैसे टेबल नही किताब में तो वैसे एक टेबल है जिसमें ये वर्नन किया जा रहा है कि कौन सी सूचिया इस पूरे किताब में दी गई है जो पहली अनुसुची है पहली अनुसुची उसमें वर्नन है कि भारत का मतलब क्या है अनुसुची दो बड़े बड़े जो पद हैं राश्ट पती राजपाल उनके बारे में जानकारिया तीसरी अनुसूची उनके कस्मेवादों की हैं चौती अनुसूची राज्य सभा के बटवारा पाच्वी अनुसूची एसी छट्वी चार राज्यों के लिए हैं चार राज्य असाम त्रिपूरा मीजोरम मेघाले सात्वी अनुसूची शक्तियों का बटवारा आठवी अनुसूची भाशाय नवी भूमी सुधार कानून दस्वी दल बदल ग्यारवार पंचायते और बारवार नगर निगम मुन्सिपाल्टीज देखो इसमें जितना मुझे पता है कि रटा हुआ है साथ से बारा तो पूरा तकलीब कहां आती है वो है चौथा पाचवा और छटवा तीसरा भी याद आ जाएगा शपत के रूप में तीन कसमें चलती रहती हैं पहला भी उतना तकलीब दायक ने थोड़ा दूसरा और तीन चार पाच छे इन तीन को याद रखना कन्फ्यूजन केवल यही करता है बाकि साथ के से तो शुरुवात हो जाती है कि शक्ती का बटवारा आठ में भाशाएं नव में लेंड फॉर्म भूमी सुधार दस में दल बदल दस से दल बदल ग्यारा में पंचायत और बारा में तो खेवल तीन चौथे पाचवे चटवे पर ज्यादा ध्यान देंगे राज्य और केंद्र शाषित प्रदेशों के बारे में दूसरे में राष्टपती उपराष्टपती राज्यपाल पिठासी नधिकारी के बारे में शपत राज्यसबा में सीटों का आवंटन अनुसुचित शेत्र अनुसुचित जनजाती शेत्र असम मेघालय त्रिपोरा म मीजोरम के जनजाती शेत्र, यह मेंली अनुसुची जनजाती, स्टी शेत्र ही रहेंगे, हैसी शेत्र नहीं, फिर यह चार राज्यों को विशेष, इसमें मांग हो रही है किसा को शामिल करने की, लद्दाक यहां अंदोलन चल रहे हैं, दो प्रकार से लद्दाक में एक तो वहां इंडस्ट्रलाइजेशन को रोका जाए और लद्दाक के लोग मांग कर रहे कि उनके राज्य को या उनके केंद्र शाशित प्रदेश को किसमें डाला जाएं। तो आप हमें चट्वी अनुसूची में शामिल क्यू नहीं कर रहे हैं। पहले तो प्रॉब्लम थी कि पूरा का पूरा जम्मू कश्मीर एक था लेकिन अब दोनों अलग अलग हैं। तो इसमें संशोधन करना पड़ेगा। तो थोड़ी चड़्चा इसकी चल रही है। असम इस पर ध्यान देंगे कि क्या हमारे सुप्रिम कोट इसमें संशोधन कर सकता है। तो नॉर्मली हम कहेंगे हाँ। लेकिन रियल में कहानी ये है कि 24 अप्रेल 1973 से पहले के कानून पर सुप्रिम कोट कोई न्याइक पुन्रावलोकन लेकिन उसके बाद वाले का न्याइक 52 सविधान संशोधन से जोडा गया पंचायत 73 से और नगरपाली का 74 से दोनों 92 में। अब आते हैं सबसे महतवपुर्ण शब्द हैं जिसको सविधान शौटकट में लिखना हो तो केवल वो क्या लिख करा जा है। उद्देश्य का उसी में सब कुछ बताया है कि हमारा दे उद्देश्य का प्रचलित नाम प्रस्तावना कह देते हैं, constitutional नाम उद्देश्य का है और साधारन मतलब होता है परपस उद्देश्य किस उद्देश्य से, किसका उद्देश्य सविधान निर्माताओं का या भारतिय सविधान का, उद्देश्य से मतलब है कि निर्माता क क्या सोच रहे थे और भारतिय सविधान में उसका मतलब क्या लिया जाए। यह हमारी NCRT में दिया हुआ है सयुक्त राज्य के हम सभी लोग अधिक अच्छा संग बनाने, न्याय की स्थापना करने, घरेलू शान्ती बनाने, साजा सुरक्षा व्यवस्ता बनाने, जन कल्यान को बढ़ावा देने, तथा अपने और अपनी सम्रद्धी में स्वतंत्रता का लाब लेने के लिए सयुक्त राज्य अमेरिका के सविधान को स्तापित करते हैं, यह किसका प्रस्ताव हैं? अमेरिका का, तो कही न कही हमने भी यह सीखा कि हम भी अपने लोगों को बताएं कि हमारे सविधान लिखने का उद्देश्य क्या है, यह NCRT में दिया हुआ है तो हमारे देश के सविधान का जो प्रस्ताव रहा वो यह रहा, भारत के सविधान में उद्देश्य का हम, भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण, प्रभुत्व, संपन, समाजवादी, पंत निर्पेक्ष, लोक तंतरात्म, गनराज्य बनाने के लिए, तदा उसके समस् आर्थिक और राजनेतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्टा, आउसर की सम्ता प्राप्त कराने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एक तावर खंडता सुरचित करने वाली बंदूता बढ़ा आने के लिए दिड़ संकल्प होकर अपनी सविधान सभा में आज तारीक 26 नवंबर 1949 को एतद्वार इस सविधान को अंगीकृत, अधीनियमित और आत्मार्पित करते हैं। कितने टाइप का जस्टिस तो तीन टाइप के जस्टिस की बातचीत है लिबर्टी, इकुवालिटी कितने टाइप की, इस्टेटस और और फ्रेटर निटी का मतलब बंधुता बढ़ाने का हम प्रयास करेंगे ताकि हमारा देश एक्ता और अखंडता व्यक्ति की गरीमा को सुनिश्शित कर सके। भारत के लोगों ने अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से किया है न कि इसे किसी राजा या बहारी आदमी ने उन्हें दिया है। कि हम भारत के लोग भारत को मतलब हम ये बताना चाह रहें कि ये जो निर्मान हुआ ये संप्रभुता के अंतरगत हुआ हैं। इसमें किसी का कोई इंटरफियर नहीं है। दूसरा प्रभुत्व संपन्न लोगों को अपने से जुड़े हर मामले में फैसला करने का सरवोच्य अधिकार हैं। कोई भी बहारी शक्ती भारत की सरकार को आदेश नहीं दे सकते। समाज में संपदा सामुईक रूप से पैदा होती हैं और समाज में उसका बटवारा समानता के साथ होना चाहिए। सरकार जमीन और उद्योग धंदों की हगदारी से जुड़े काइदे कानून इस तरह बनाएं कि सामाजिक आर्थिक असमानता हैं कम हो। मतलब लोगों के बीच में डिफ्रेंसेस कम हो खास करके आर्थिक रूप में। फिर पंत निर्पेक्ष नागरीकों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी स्वतनत्रता हैं लेकिन कोई धर्म अधिकारीक नहीं है। सरकार सभी धार्मिक मान्यताओ राच्रनों को समान सम्मान देती है। गनराज, शाषन का प्रमुक लोगों द्वारा चुनावा व्यक्ति होगा, न कि किसी वंश या राज खांदान का। सम्ता, कानून के समख सभी लोग समान हैं, पहले से चले आ रही सामाजी का समानताओ को समाप तो होना होगा, सरकार हर नागरीक को समान उसरुप लब्द कराने की व्यवस्ता करें। बंदूता हम सभी ऐसा आच्रन करें, जैसे कि हम एक परिवार के सदस्य हो, कोई भी नागरीक किसी दूसरे नागरीक को अपने से कमतर न माने। और लोग तंत्रात्मक सरकार का एक ऐसा स्वरूप जिसमें लोगों को समान राजनेतिक अधिकार प्राप्त रहें, लोग अपने शाशन का चुनाओ करते हैं और उसे जवाब देह बनाते हैं, यह सरकार का कुछ बुनियादी नियमों के अनुरूप चलती है, स्वतंत्रता नागरीक कैसे सोचें, किस तर अपने विचारों को अभिवेक्त करें, और अपने विचारों पर किस तर अमल करें, इस पर कोई अनुचित प्रबंध नहीं, पाबंदी नहीं होगी, यह जो स्वतंत्रता शब्द है, जैसे एक सवाल आता है कई बार, क्या हमारे देश में एलकोहल पर प्रतीबन लगा देना चाहिए हैं, तो उसका केवल यही जवाब रहेगा, स्वतंत्रता, हमने नागरीक स्वतंत्रता के वादे किये हैं, नागरीक को अधिकार है कि वो अपने भोजन और अपने पेपदार्तों की स्वतंत्रता रखे, राज्य उसमें हस्तक्षेप केवल तभी करेगा, जब उसके परिनाम उस व्यक्ती के विकास के लिए अवरुद्ध पूरी तरह से होंगे, क्या ये ग्यारेंटेट कहा जा सकता है कि हर पीने वाले विक्ती के जीवन में आर्थिक विकास रुख गया है, तो ग्यारेंटेट नहीं कहा जा सकता है, इसलिए अभी स्वतंत्रता है, नागरीकों के साथ उनकी जाती धर्म और लिंक के आधार पर भेदबाव नहीं किया जा सकता तो ये इतनी बाते हमें उद्दे शिका में मिलती हैं सविधान की अधिकारब समझना हमारे देश में सारे निर्नए लेने का अधिकार किसके पास सरकार किस से शक्ति प्राप्त करेगी और सविधान किस से शक्ति प्राप्त करेगा मतलब जब तक जनता हा कहरी तब तक सविधान है और जब तक सविधान है तब तक सरकार है तो सबसे अंतिम शक्ती का स्त्रोथ फाइनली जनता ही है सविधान के अधिकार का इस्तरोध भारत की जनता भारत की प्रकृती कैसा राश्टे भारत सविधान के उद्देश न्याय स्वतंत्रता समता और बंधुत्व सविधान लागू करने की तारीक 26 नवंबर 1949 अब इसमें कुछ महत्वपुर्ण निर्नय जो सुप्रीम कोट ने दिये है क्या सविधान का भाग है ये की नहीं सविधान का भाग है केश्वानन भारती मामले का निर्नय है कि यह सविधान का भाग है ये सविधान से अलग नहीं है पहला मामला ये बेरुबारी संग का मामला उद्देशी का सविधान का हिस्सा नहीं कब बोला था? 1960 में लेकिन आप जानते हैं कि सुप्रीम कोड अपने निर्नय बदल सकता है केश्वानन भारती मामले में उन्होंने फाइनली कहा कि उद्देशी का सविधान का हिस्सा है प्रभावित किये बिना संचोधन संभव। 26 जन्वरी 1950 को भारत की वास्तवी इस्तती क्या थी 2021 का सवाल है कब की बात कर रहा है वो 26 जन्वरी जिस दिन सविधान फाइनली देश में लागू किया गया तो देखो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न और समाजवादी ये तो कब आया 1976 उस समय हम लोक्तांत्रिक भी थे लेकिन हम प्रभुत्व संपन्न थे ये 1947 से लेकर 1950 जब तक कि हमारे पास एक तरीके से सविधान नहीं था आंसराना चाहिए था केवल और केवल संप्रभु लोक्तांत्रिक गन्राज 2020 भारत के सविधान की उद्देश्शिका A. आंसर B. C. कितने लोगों को लग रहा है और D. सवाल है 2020 का देखो सबसे पहले तो सविधान का भाग ये तो कन्फम है पर किन्तु कोई विधिक प्रभाव नहीं रखती विधिक प्रभाव का मतलब हुआ कि इसके कारण कोई कानून वाली चीजे या किसी प्रकार से सुप्रिम कोट में चीजे नहीं जाती ये तो पूरी तरह से सविधान का भाग है और वैसा ही विधिक प्रभाव रखती है जैसा कि उसका कोई अन्य भाग सविधान का भाग है किन्तु उसके अन्य भागों से स्वतंत्र होकर उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है तो मुझे बताओ कि A और D में क्या डिफरेंस है नहीं मतलब इसका मिनिंग ये कि आप इसको भाग तीन भाग दो जैसा मत देखिए इसको थोड़ा सा अलग देखिए है इसका भी प्रभाव लेकिन वैसा नहीं जैसा बाकी भागों का रहेगा इसमें सुप्रिम कोटनिक निड़ने दिया है कि हमें केवल उद्देश्य का जिन जगह पर अस्पस्टता होगी इस्पस्टता लाने में मदद करती है लेकिन जहां क्लियारिटी है वहां हम उसकी कोई मदद नहीं लेंगे आंसर आएगा इसमें option D निमनलिकित उद्देश्यों में कोन सा एक भारत के सविधान की उद्देश्य का में समविष्ट नहीं है विचारों की हैं अभिव्यक्ती की हैं विश्वास की हैं लेकिन ये स्वतंत्रता पांच स्वतंत्रता हैं मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ चेहरे कुछ लोगों के भयानत ये देखना यहां स्वतंत्रता में जो बात्चित कई गई है विचार की अभिव्यक्ती की विश्वास की धर्म की और उपासना की लेकिन आर्थिक स्वतंत्रता नाम से कोई शब्द वहाँ पर नहीं है भारत के सविधान निर्माताओ का मत निम्नलेकेस में से किसमें प्रतिबिम्बित होता है भारत एक धर्म निर्पेक्ष राष्ट है इसका क्या अड़्थ है ये आया हुआ है दोजार बारा भारत एक धर्म निर्पेक्ष पंत निर्पेक्ष राष्ट है यह किसी भी निश्चित धर्म का समर्थन प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरीकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है A. आंसर B. C. D. इतना तो कन्फम है कि B और C बिलकुल भी नहीं है पर है वयस्क मतदिकार जहां समानता की बात हो वहां गंतंत्र की बात आती है दो चीजे हैं गंतंत्र में एक तो जो प्रमूख है वह किसी खांदान से जुड़ा नहीं होगा लेकिन दूसरा वह वयस्क मतदिकार की ग्यारेंटी लेगा इसका जो सही आंसर होना चाहिए सविधान के उद्देशिका का क्या महत्व है भारत के सविधान के उद्देशिका में प्रतिष्ठापित भारतिय राजविवस्ता के दर्शन को इसपश्ट करें संग और इसका इकाई शेत्र बस हम अधिकारो को ब्रेक के बात करेंगे छोटी चोटी बाते नागरीकता और ये वाला खतम कर देते हैं संग और इकाई शेत्र मतलब हमारे चैप्टर वन में आ गए हम हमारे सविधान का चैप्टर वन जिसका नाम भाग एक क्या है इस भाग एक का नाम, चैप्टर का नाम है, संग और इसका, आर्टिकल वन में लिखा हुआ है कि भारत कई राज्यों से मिलकर बना एक संग है, संग मतलब जैसे नहीं होता लोगों में, गुरुप बनाया लोगों ने, तो हमने एक राष्ट बनाया शेत्रों को जोड कर, अलग अलग शेत्र को जोईन करके क्या निर्मान किया है, राष्ट का, तो हम बताने जा रहे कि भारत, अर्थात, इंडिया, राज्यों का संग है, भाग अर्टिकल दो कहता है कि संसद को राज्यों के पुनर गठन की शक्त मतलब राज्य को रियार्गनाईज करने की ताकत किसके पास, राज्यों के पुनर गठन के संबन में प्रक्रिया का उल्लेक और लिखा है, कि यहाँ पर कोई सविधान संशोदन जैसी जरुवत नहीं है, राज्यों का पुनर गठन संसद द्वारा एक साधारन, साधारन मतल कोई दोतियाई बहुमत भी नहीं, साधारन आधे से एक ज्यादा में ही बातचीत तय हो जाएगी, बहुती सरल ताकत से हम अपने राज्यों का रियार्गनाईजेशन कर सकते हैं, आर्टीकल तीन, राज्यों के पुनर गठन के संबन में कोई विधेयक केवल और केवल, रा राष्टपती द्वारा अनुमती देने से पहले, विधान मंदल का मत जानना जरूरी है, लेकिन वो निर्णाई जो विधान मंदल ले रही हूँ, वो मानना जरूरी, और पहले राज्य विधान मंदल को राष्टपती मत के लिए भेशता था, तो कई बार वो दो-दो साल तक जवाब नहीं देते थे, तो जब तक वो जवाब नहीं आएगा तब तक आगे नहीं हो सकता, अब राष्टपती उस पर लिख देता है कि तुमें जवाब इतने टाइम में देना है, छे महीने वाला फिक्स नहीं है, उस पर लिख देगा राष्टपती कि तुमें राज्य विधान मंदल के विचार या सिपारिश को मानने के लिए बात धें नहीं है। भारत जब आजाद हुआ था तो हमारे देश में राज्यों को चार भागों में बाटा। ये वे राज्य थे जो डाइरेक्ली ब्रिटिश प्रांत से भारत में आये थे और इनमें कोई ज देशी रियासतों से मिले थे लेकिन उनमें कोई ज्यादा तकलीब नहीं थे। ये ब्रिटिश प्रांत थे। ये देशी रियासत ये देशी रियासत लेकिन ये वाले थोड़ा प्राब्लम वाले और इनमें कोई प्राब्लम और जो द्वीव समूते हमने उनको पूरी तरह से अलग तो ये कप का वर्गी करन था जब हमने आजादी के बाद राज्यों के पुनरगठन किये पर बाद में फिर हमने राज्यों के पुनरगठन के लिए एक प्रस्ताव लाया अब देखो छोटी सी कहानी यह है कि जब हम अंग्रेजों के सामने मांग रखते थे तो कर विए क्या मांग रखती था अंग्रेजों से कि हमारे देश में राज्यों का निर्मान भाशा के आधार पर करो यह मांग कुन रख रहा हैं? कॉंग्रेश किन से? लेकिन जब आजादी मिली तो सरकार सुयम कह रही कि निए भाशा के आधार पर तो वर्गी करन वह आई न था दार अधर अलग अलग है। मिस्पेलिंग में कई बार लोग कन्प्यों आते कि बोलें सर बस एची तो आया हैं पर बहुत अलग है। वो दार कमीशन और यह धर कमीशन है। तो इनोंने भी कहा कि भाशा के अधार पर नहीं। इनों ने भी कहा भाशा के आधार पर नहीं, इनों ने तो कह दिया कभी नहीं, लेकिन जैसे ही JVP कमीटी की सिफारिश आई, तो आंदर प्रदेश में, मतलब आज का आंदर प्रदेश उस समय तो पूरा मदरास था वो, एक नेता थे, फ्री रामुलू, इनकी मृत्य हो जाती है आमरन अंशन से, और वहाँ पर इतना विद्रो होता है, कि ततकाल आनन फानन में सरकार को निर्णय लेना पड़ता है, कि तेलगू बोलने वालों का राज्य अलग होगा, और तमिल बोलने वालों का राज्य अलग, जैसे ही पहली श जाता है कि गुजरात को महाराष्ट से अलग किया जाए, दबाव बन जाता है कि करनाटक को बाकी शेत्रों से अलग किया जाए, और फिर भारत में भाशाई आधार का अंदोलन तीवर होता है, तब एक कमीटी बनती हैं, फजल अली आयोग, या केले ऐसे हैं, जो कहते हैं क भाशा के आधार पर होना कोई बुरा नहीं है, लेकिन एक मात्र आधार भाशा नहीं होगी, तो किसने हाँ कहां भाशा के आधार पर, राज्यों के पुनरगटन भाशा के आधार पर नहीं, डार कमीशन, धर आयोग, JVP, जवालार नहरू, वल्लब भाई पतेल, पत्ता भ जे वी पी पर पहली थी फजल अली आयोग जिनों ने कहा भाशाई आधार पर पर परंतु एक राज्य एक भाशा नहीं क्योंकि भारत में फिर इतनी भाशाए हैं कि राज्य सव से अधिक भी बन जाएंगे प्रशाशनी का आधार भी उसमें जोडा जाएं कल्चरल बेसिस भी जोडा जाएं और इकोनॉमिकल फैक्टरों को भी इसमें शामिल किया जाएं तो फजल अली आयोग वो पहला आयोग था जिसने स्विकार किया कि राज्यों का निर्मान भाशा के आधार पर किया जा सकता है फिर हमारा चैप्टर दूसरा शुरू होता है जिसका नाम है नागरिक्ता भाग दो आर्टीकल पांच से लेकर ग्यारा आर्टीकल पांच से लेकर ग्यारा में हमारे देश की नागरिक्ता का पूरा वर्णन है जिसमें नागरिक्ता जन्म के आधार पर अगर कोई दूसरी जगह से आ रहा है तो लंबे समय रहने के बाद वंश के आधार पर नागरिकता निशेद का एक विचार है मतलब एक मना करने का विचार है इसमें गेर नागरिक सम्मिलित नहीं है ताकि नागरिकों में राष्टवात की भावना विक्सित हो और राज्य द्वारा अपने देश के प्रती करतवे निर्वाहन नहीं करना चाहते है भाग 2 आर्टिकल 5-11 भारत में एकल नागरिकता है इसका मतलब राज्यों की कोई नागरिकता नहीं होती संग सूची का विशय है और नागरिकता के संबन में कानून पूरी तरह से फिर कोन बनाएगा मूलत या प्रावधान उस समय के लिए किये गए थे जब देश का विभाजन हुआ तदा भारत का सविधान लागू हुआ था पाकिस्तान से भारत तदा भारत से पाकिस्तान प्रवर्जन करने वाले वेक्तियों के नागरिकता के अधिकार दो प्रकार की नागरिकता होती ह जस सोली और जस सांगुईनिस, जस सोली मतलब जन्म इस्थान के आधार पर और जस सांगुईनिस मतलब रक्त संबंदों के आधार पर, देखो, समझो इसको, जैसे मान लीजे कि कोई दमपत्ती है भारत की, जान बूचकर कही सारे उद्योगपती अपना वीजा बनाकर अमेर अमेरिका में प्राउधान है, जैसे ही जन्म अमेरिका में हुआ, उसको अमेरिकन नागरिक्ता मिल गई भरे, उसके माता पिता विदेशी भी क्यों ना हो, तो नागरिक्ता मिल जाती है, एक फाइदा हो जाता है, दूसरा, हमारे यहाँ पर एक चीज है कि भली जन्म ना कोई भी अगर भारतिय हैं तो हम उसको नागरिक्ता दे सकते हैं तो हमारे यहाँ पर रक्त संबंदों पर भी विचार रहे हैं मोतिलाल नहरू कमीटी थी ज़सोली के बेसिज पर नसली विचार उनका मानना था ये भाग दोप पाचते ग्यारा में जन्म के आधार पर वंच के आधार पर रजिस्टेशन देशी करन का मतलब होता है जैसे सिक्किम भारत में जुड़ गया तो उसके भी लोग भारतिय बन गए शेत्र का समावेशन भारत में नागरिक्ता त्यागना ये चल रहा है आजकल कुछ ज़्यादा ये थोड़ा चड़चा में रहेगा भारत में कई सारे लोग अपनी नागरिक्ता छोड़ रहे हैं इसलिए सवाल की संभावनाएं हैं स्वेचिक त्याग इच्छा से भारत की नागरिक्ता का त्याग उस व्यक्ती का प्रतेक नाबालिक बच्चा भी भारतियता खो देगा मानलो कि एक व्यक्ती है जिसने भारत की नागरिक्ता त्यागी तो उसका एक बच्चा है छे साल का तो उसकी भी नागरिक्ता खतम पर प्रखास्तगी एक व्यक्ति एक समय में केवल एक ही देश का नागरिक होगा यह प्रावधान तब लागू नहीं होता जब भारत युद्ध का सामना कर रहा हो। प्रुत्वी के वासी जरूर है लेकिन आपका कोई देश तो आपको समुद्र में भठकते रहना हैं किसी टापू में कोई ना मिले तो वहां रुख जाना। लोगों द्वारा नागरिक्ता त्यागने का कारण वर्तमान में अधिकतर लोग नागरिक्ता इसलिए त्याग रहे हैं क्योंकि उनके पास संपत्ती इतनी आ गई हैं कि वो किसी अच्छे विक्सी देश में बसना चाहते हैं। ब्रिटेन, अमेरिका जैसी जगह पसंद कर रहे हैं। बात हैं, तीन देशों को मेंली टारगेट किया गया हैं। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश। इनके अल्प संख्यक लोगों को भारत नागरिक्ता देगा अगर वे लोग एक पर्टिकुलर तारीक से पहले के है। नागरिक्ता अधिनियम 1955 में संख्यक दन 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले अफगानिस्तान, बांगलादेश, पाकिस्तान से भारत आये। इसका मतलब अब उनके पास भले ही कोई वीजा ना हो तब भी वो भारत के नागरिक बन जाएंगे। ग्लोबल वेल्ट माइग्रेशन रिव्यू 2021-22 के अनुसार दुनिया भर में उच्च निबल मुल्य वाले व्यक्ति जो जन्म के समय प्राप्त नागरिक्ता का त्याग करते हैं, अपराद दर बढ़ने या देश में व्योसाईक अउसरों की कमी के कारण ऐसा कर सकते हैं। और बच्चों की सुरक्षा जलवायू प्रदूशन जैसे जीवन शैली कारक, करो सहित वित्य चिंताय, परिवार के लिए बेहतर स्वास्त देखभाल, बच्चों के शेक्षने का उसर और धमनकारी शाचन से बचने के लिए भी लोग नागरिक्ता का त्याग करते हैं। एक शब्दा आता हैं, OCI. और अन्त में उन्हें जब सवालों के जवाब मिलेंगे, तो उन्हें सच में अदबुत लगेगा कि क्या सोचा और क्या आंसर निकल जाते हैं। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा जो अभी तक आपने पढ़ा उसके अकॉर्डिंग। विच अब द फोलोविग स्टेटमें इस करेक्ट रिगार्डिंग द प्रिम्बल। उद्देश्यका के संबन में निमलिकित में से कोन सा कतन सही है। इसका जवाब आपको मिलेगा विडियो के अंत में। यह पहला प्रश्ण है, याद रखेंगे और अपने आंसर नोट करके रखिएगा। एक और प्रश्ण में अभी दे रहा हूँ आपको, दो-दो प्रश्ण की यह सिरीज बीज-बीज में आती रहेगी। निम्न लिखित में से कोन भारत की गंतंत्रिय परनाली की सटिक व्याख्या करता है। Which of the following best describe the Republican system of India? भारत में एक निर्वाचित सरकार है। भारत में सारुभोमिक मताधिकार प्रनाली को अपनाया गया है। भारत में संसद्य शाशन प्रनाली की स्थापना की गई है। भारत में राज्य सभा, राज्यो का प्रतिनिधित्व करती है। इंडिया has an elected government, universal suffrage system has been adapted in India, parliamentary system of government has been established in India, तो राज्य सभा, इस इंडिया represents the states। अद्बुत सवाल है। इसका जवाब भी आपको वीडियो के अंत में पता चलेगा। पतला वीडियो का अंत मैं बीच में कहीं डालूगा ताकि मझे पता चले कि कम्प्लीट वीडियो किसने देखा है। 2005 में से ग्रह मंत्राले ने शुरू किया भारतिय मूलकाय का ऐसा व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 के बाद भारत का नागरीग बनने के योग्यत था। किन्तु 26 जनवरी 1950 के बाद कहा चला गया विदेश और वहां की नागरीगता ले ले ले। विदेशी की परिभाशा में पाकिस्तान और बांगलादेश नहीं क्योंकि उस समय तो कई लोग गये थे भी। तो बाकी देश में अगर वह गया हो तो वह भारत से क्या प्राप्त कर सकता है OCI। उसमें भारत उसे कुछ लाब देगा कि आपको हम अगर कोई स्थापना करोगे FDI लाओगे तो कुछ बेटर चीजे रहेगे। पासपोर्ट इजीली मिल जाएगा भारत में बैंक खाता खोल पाएगा कोई गेर क्रिशी मतलब मकान लेना हो ले सकेगा ड्राइविंग लाइसेंस भारत में बना सकेगा पर उसे मतदान और सरकारी नोकरी का अधिकार और क्रिशी योग्य भूमी खरिदने का भी अधिकार भई क्या करना है हमारे ही देश के लोगों को जोड़ना है कि देखो भई हो सकता है आज वो किसी राष्ट का संपन्न व्यक्ति हो तो हम कहेंगे हम तुम्हें OCI देते हैं तुम्हें भारत में बहुत से लाब भी देने की कोशिश करेंगे फिर आया PIO भारतिय मूल का व्यक पाकिस्तान और ये विदेश नहीं है 15 जन्वरी 2015 को PIO काड योजना और OCI दोनों को क्या कर दिया मतलब एक तो जो 26 जन्वरी 1950 वाले चले भारत छोड़कर उनको भी और अब कोई भी भारती जो कहीं भी रहता हो कहीं भी पर वह इन देशों को छोड़कर रहता हो तो उसको भी हमें काड डे देंगे जिसका नाम है P.I. और उसको भी वही लाब मिलेंगे पास्पोर्ट इजी होगा भारत में बैंक आता गेरक्रशी संपत्ति ड्राइविंग लैसन ये सारी चीजे उसे भी देंगे फिर आता है N.R.I. ऐसा भारतिय पास्पोर्ट धारत जो किसी वि वोट देने का और केवल भारत में अरजित आये पर ही वह बाहर की अरजित आये पर वो जन्रली टैक्स प्रवासी भारतिय दिवस कब मनाया जाता हैं? क्यूं मनाया जाता हैं? महात्मा गांधी दक्षिन अफ्रीका से भारत लौटे थे. इस दिवस को मनाने की शुरुवात 2003 में पहले हर वर्ष प्रवासी दिवस मनाया जाता था. मोधी जिने कहा कि अब दो दो साल में हमारे पास टाइम नहीं है. 2015 से प्रतेक दो वर्ष में एक बार प्रवासी भारतिय दिवस को आयो जित ये क्यूं? ताकि भारतिय डायस्पोरा को ये बताया जाए कि आप अपन पुत्र बच्चे को जन्म दिलाता है. मतलब उसकी अगली पिडी जैसी बनी कि पित्ररिन से मुक्ती. मात्ररिन पुत्री के साथ वैसा ही गुरुरिन कभी खत्म नहीं होता. ऐसा ही हम कहने जा रहे हैं कि देश का रिन अभी खत्म तुम पर तुम अभी कहीं भी रहो थोड हो गया ना कब तक. गुरुरिन कभी खत्म, देश का रिन और गुरुरिन ये सातो नहीं, सौ देड़ सो जितने जनम है तब तक चलता रहेगा. महत्व, प्रवासी भारतियों को देशवासियों के साथ बातचीत के लिए एक मन्चुप लब्द कराना, प्रवासी भारतियों को भारतिय युवाओ से जोड़ना. अब ब्रेक के बाद हमारी बात होगी, पंडामेंटल राइट्स पर. थोड़ा सा ब्रेक ले लीते हैं, मेराथन क्लास आप लोग बहुत बेहतर तरीके से पूरा कर रहे हैं, इसे प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए. मैं आपका दो मिनिट का समय लूगा ताकि आपको आने वाले समय में एक बेहतर तरीके की जानकारी मिल सके यदि आप 2024-25 की प्लानिंग कर रहे हैं. 2024-25 यदि आप एक प्रॉपर तरीके की गाइडलाइन, प्रॉपर तरीके से तयारी पूरा करना चाते हैं, तो आप जुड़ सकते हैं अनेकेडमी के साथ. सवाल यह है कि क्यों अनेकेडमी? तो यह सब्सक्रिप्शन वैसा सब्सक्रिप्शन नहीं है, जैसे बाकी प्लेटफॉर्म में, कोर्स आप जब पर्चेस करते हैं, तो आपको एक टीचर और एक कोर्स दे दिया जाता है. यह एक ऐसा अनेकेडमी सब्सक्रिप्शन है, जिसमें आपको किवल एक टाइम लिमिट बाउंडेड है, बाकी कोई बाउंडेशन नहीं है, आप अपने सब्सक्रिप्शन में सारे टीचर की क्लास देख सकते हैं. एक अही सब्सक्रिप्शन पर जितने क्लासे चल रही हो दे सकते हैं, अलग से subscription नहीं लेना, इसी में आपको material मिलेगा, इसमें आपके doubt clearing होंगे, इसी में आपको complete classes मिलेगी, multi educators मिलेगे, और सबसे बड़ी बात, आपको अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका, तो यदि आप तयारी की planning करें और online platform ढूंड रहे हैं, तो मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि इससे best और कोई नहीं, पिछले दो वर्षों का अदबुत result आपके सामने है, इस्क्रीन पर आप देख सकते, 170 से ज्यादा topper 2020 में, और 197 topper 2021 में, अनेकेडमी नहीं दिये, सबसे बहतरीन result, और इस समय अनेकेडमी ने एक बहतरीन चीज किये, उन विद्यारतियों के लिए जो गरीब है, उन्हें लगता है कि वो, क्योंकि अनेकेडमी सबसे बड़ा platform है online में, जो सबसे ज्यादा free material उपलब्द कराता है, लेकिन कई बच्चों का कहना था कि हमें, अनेकेडमी से classes चाहिए, minimum price में, तो अनेकेडमी लेकर आया, classes भी रहेगी, ये module type है, module, module किसे कहते हैं, यदि आपने YouTube पर बहुत कुछ कवर कर लिया, लेकिन आपको दो सबसे कवर करने हैं, तो आप अनेकेडमी स्टोर के माध्यम से कवर कर सकते हैं, पर अगर आप complete preparation चाहते हैं, complete preparation, तो आपके पास है plus और iconic, iconic क्या होता है, iconic में आप MKLive refer code use करेंगे, तो आपको दो mentor मिलेंगे, एक mentor तो मिलेगा, जो अनेकेडमी देगी, और एक मैं, क्योंकि आपने MKLive refer code use किया है, तो हर महीने, दो बार मैं आप लोगों से meeting करूगा, और आपके personal doubt, जो भी guidance शाहिए, वो आपको देते रहूगा, तो iconic जो है, उसमें सारे plus benefit, one-to-one mentorship, discord नामक app पर doubt solving session होते हैं, पूरी तरह से library, आपको open library खास करके digital library, और offline test भी इसमें उपलब्द कराई जाते हैं, अब अनेकेडमी offline mode में भी आ चुका English medium में, वहाँ भी आपको offline के साथ ये पूरा online subscription plus वाला मिल जाता है, plus में सारी चीज़े मिलेगी, बस mentor नहीं मिलते हैं, बाकि आपको C-set, GS, current affair, question, test, series, doubt, solving, सारी चीज़े मिलते हैं, material भी आपको लेना नहीं है, सारा material आपको free of course लिया जाता है, iconic में physical material मिल जाता है, plus में आपको पूरा digital material मिल जाता है, ताकि आप better तरीके से तयारी कर सकेए, M.K.L.I.U. हमारा refer code है, ये क्या होता है बई, तो हमारा ये refer code आपको instant 10% discount और सबसे best offer उपलब्द कराता है, साथी साथ M.K.L.I.U. में हम doubt clearing के माध्यम से आपको guidance उपलब्द कराते हैं, mock test आप हमारे वाले test देते रहोगे, personal mentorship हमारी तरप से मिलती है, और unacademy के वो सारे benefit एक ही course में pre-mains interview, सारी तयारिया आपको उपलब्द कराई जाते हैं, तो ये है unacademy online platform, भारत का सबसे best platform, अगर आप इस से better platform ढूण पाए तो मुझे comments करिएगा, बाकि आप लोग अपने मेरा थन class को पूरा देखिएगा, मेरा दावा है कि इस class के बाद न केवल revision आपका better होगा, बलकि इस class को आप 2-3 बार देख लिजे, आप इंडियन जोगराफी में 10 में से 7-8 सवाल केवल इस class से ही attempt कर लेगे, प्रॉपर याद करेगा इसके material को, पीडियप को हमने इसी class में नीचे link कर दिया है, तो सभी को बे stop luck, continue देखते चलिए, मेरा थन class, धन्यवाद, वापी सब ध्यान से सुनते चलेंगे, थोड़ा सा अभी तक का जितना segment है, यह objective में कई बार आता है, कई बार नहीं आता, लेकिन अब यहाँ से चीजे थोड़ी notes ज्यादा करेंगे आप लो, क्योंकि अब वो जो segment है, जिसे हम कहते है main part, यह segment है जो बहुत main होगा, और कल जिस तरीके का जो break के बाद हम बातचीत करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे पूरे articles, जिसमें बात करेंगे सविधान संचोधन और सुप्रीम कोट के महत्पुन निर्द है, लेकिन उसके पहले सबसे पहला कानून जो हमने पढ़ा था 1773, 1780, 1780, 1830, 1833, 1853, 1858, 1861, 1892, 1909, 1919, 1935, ये कहलाएगा कमपनी का शाषन और ये कहलाएगा ताज का शाषन, ताज का कहने का मतलब होगा कि प्रत्यक शुरूप से अब ब्रिटिश हुकूमत ही यहां काम कर रही है, फिर उसके बाद हमने देखा कि हमारे सविधान के निर्मान की जो प्रनाली थी, उसमें कई लोगों का प्रभाव भी था और उनने तीन सिध्धान्तों के आधार पर काम किया, सर्व सम्मती, समायोजन और परिवर्तन के साथ चयन, फिर हमारे सविधान के निर्मान में कुल दो साल, ग्यारा महिने, अठ्रा दिन लगे और जिसमें 26 नवंबर 1949 को सविधान पूरा हुआ, 13 दिसम्बर 1946 को उद्देश प्रस्ताव शुरू हुआ था, हमारे सविधान में अगर चैप्टर की बात करें तो कुल 24 चैप्टर हैं, पहले कितने थे, पहले थे, पहले 22 और अब 22 है, मतब 22 उतने ही रहे हैं, ठीक है, इधर ध्यान देना, उसमें पहला चैप्टर था, जिसमें बताया गया है, भाग एक में देश और उसके आसपास के भाग, मतलब राज, और दूसरे चैप्टर में बताया गया नागरिक्ता, citizenship, इस पर सवाल, मतलब जो आने की possibility, वो current वाली उम्मीद है, खास करके, जो हमारे देश में कई सारे लोग, सदस्या देश की नागरिक्ता त्याग रहे हैं, उसमें कुछ वर्तमान का मुद्दा रहा तो संभव है, लेकिन अब इसमें सबसे important पार्ट है, जिसका नाम है भा मूल अधिकार, हमें प्राप्त अधिकारों में वो विशिष्ट अधिकार, यदि जिनका उलंगन हो जाएं, तो हम प्रत्यक्ष रूप से सीधे सुप्रिम कोट या हाई कोट जा सकते हैं, ये वो अधिकार हैं, जो मुख्य रूप से हमारे देश के नागरिकों की स्वतंत् विकास के लिए बहुत ही जरूरी है, ऐसा इतिहास में सबसे पहले हमें मिलता हैं, 1215 में इंगलेन के समराट जौन दौरा मेगना कार्टा के तहत वेश्विक इस्तर पर पहली बार लिखित अधिकार की व्यवस्ता, मेगना लेटीन शब्द है जिसकार्थ महान, कार्टा भ अपने नागरिकों को कुछ अधिकार सौप रहा हैं, समराट जौन का मेगना कार्टा मूल अधिकारों का जन्म दाता कहलाता हैं, जो की सविधान के भाग तीन में आएगा, 1689 में बिल ओप राइट्स के तहत समस्त अधिकार सम्मिलित किये गए, 1688 में क्या हुआ था, इतिहासिक बता रहे हैं, 1789 में फ्रांस के द्वारा सबसे पहले लिखित रूप से मूल अधिकार प्रदान किये गए, पर हाला कि उन्हें इसको नाम मूल अधिकार नहीं, बलकि प्राकृतिक अधिकार कहा था, इसके बाद अमेरिकी सविधान ने सबसे पहले मूल अधिका को शामिल करवाया, और भारत ने यह मूल अधिकार भी कहा से लिए हैं, अमेरिकन सविधान से, क्योंकि उसी में इसका विस्तार से वर्णन किया गया, अब आते भारत के मूल अधिकारों के बारे में, सबसे पहली और इंपॉर्टेंट बात, कि भारत में जो मूल अधिकार थे, जब सविधान सभा में बहस चल रही थी, तो बहुत उदारवादी प्रभाव सविधान पर बढ़ा, और इतने मूल अधिकार चलने शुरू हो गए, कि एक समय के बाद सविधान के सदस्य, सविधान सभा के सदस्य, इस बात में चिंतित हो गए, कि अगर हमने नागरी नागरीकों को इतने अधिकार दे दिये, तो फिर सरकार काम कैसे कर पाएगी, क्योंकि अगर नागरीकों के अधिकार आवशक्ता से ज्यादा हो जाते हैं, तो ऐसी परिस्तिती में भी सरकार कई जगह पर अपने तरीके के निर्नय लेने में सक्षम नहीं हो पाती, फिर उस मिलना चाहिए उन्हें हम नीती निर्देशक तत्वों के रूप में सरकार का नयतिक दाईत्व बना देते हैं इंटर्व्यू में एक बार सवाल ये पूछा गया था कि fundamental duties, fundamental rights के संपूरक माने जाते हैं तो मूल अधिकार 35 पर खतम होते हैं तो हमने इसको मूल अधिकारों के खतम होते ही fundamental duty क्यों नहीं डाली हमने 51 के बाद 51 के रूप में fundamental duty क्यों डाली तो उसका जवाब यही था कि पहला तो मूल अधिकार वास्तवीक रूप में 35 पर खतम हो रहे हैं और उसके बाद नीती निर्देशक तत्व शुरू हो जाते हैं लेकिन वास्तवीक रूप में नीती निर्देशक तत्व भी धीमे धीमे अधिकारों में बदलेंगे ऐसी हमें उम्मीदे हैं जिसमें एक आर्टिकल 21 एक अभी स्थान बन चुका हैं धीमे धीमे यही सारे मूल अधिकार बनेंगे ऐसी हमें उम्मीद हैं और इसलिए DPSP के खत्म होने के बाद fundamental duties को जोड़ा गया अब हम बातचीत करें अगर fundamental rights भाग 3 की तो आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 लगबग हम अधिकतर आर्टिकल को पढ़ेंगे और साती सात यात करने भी है हमें कि कौन सा आर्टिकल क्या बोलता है क्योंकि सवालों का बहुत rich content माना जाता है ये तो पहले तो हम समझते है कुछ मामले हैं जिसमें हमारे मूल अधिकारों के बारे में कुछ विशेषताये हैं गोपालन बनाम मदरास राज्य五50 ये Supreme Court में पहला मामला जो मूल अधिकारों से जुडा हुआ था जिसमें सुप्रिम कोट ने टिपनी की कि कोई भी मूल अधिकार असीमित नहीं है बलकि तार्किक आधारों पर प्रतेक मूल अधिकार पर प्रतीबंद लगाए जा सकते हैं और वो लगाए जाएंगे फिर चिरंजित लाल बना भारत संग 1951 व्यक्तिगत हित और सामाजिक हित में सामजस्य क्या कहा था एक्चोली कहा गया था कि कही पर यदि कोई ऐसी बात आएं कि मूल अधिकार क्योंकि व्यक्ति के स्वयम के हैं पर कही पर सामाजिक हित प्रभावी हो तो सामाजिक हितों को ध्यान में रखते वे मूल अधिकारों पर प्रतीबन लगाया जा सकता है। इसे लोगों को ये लगा, सरकार को ये लगा कि सुप्रीम कोट ये कहना चाह रही हैं कि सामाजिक कल्यान के लिए मूल अधिकारों का हनन हो सकता है। पर सुप्रीम कोट ने बड़ी स्पश शब्दों में कहा हैं सामाजिक हित, सामाजिक कल्यान से लग हैं। मूल अधिकार राज्य के विरुद्ध सरक्षन है। कि उन्होंने एक विक्ती को वर्दान दिया और उस वर्दान से अपने आपको सुरक्षित नहीं किया। पर हम भोले नहीं हैं, हम बहुत ही समझदार लोग हैं और हमने ये निड़ने ले लिया हैं कि जिसको शक्ती दी जाए उसके शक्ती का दुरुपयोग भी रोका जाए। तो शक्ती शाशक के पास रहेगी, सरकार के पास रहेगी, तो सरकार कही हमें ही खत्म करने के लिए न आ जाएं, ऐसी परिस्तिती में रक्षा करने का दाईत्व किसका होगा? मूल अधिकारों का जो सविधान में वड़नित हैं। गोलकनात बनाम पंजाब राज्य 1967 में प्राक्रतिक और अप्रतिदेय अधिकार। प्राक्रतिक का मतलब होता है कि ये सारे अधिकार जन्मजात जैसे ही हैं, बलकि ये वो अधिकार है जो मानव अधिकारों से भी बढ़कर हैं। याद रखेगा केवल 1967 का ये मामले में सुप्रिम कोट निगर तो कहा था, कि मूल अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सekता। बाकी तो सारे मामलों में शंकरी प्रसाद का मामला हो सजन सिंग का मामला हो यहां तक की केश्वानन भारती मामले में भी सुप्रीम कोट ने स्पष्ट किया है कि मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है बशरते मूल या बेसिक स्ट्रक्चर पर प्रभाव ना पड़े तो लगबक सभी मामलों में केवल एक ही मामला है जहां सुप्रिम कोट कहती है कि मूल अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता है वो है गोलकनात बनाम पंजाब राज ग्यारा जजो की बेंच थी इसमें केश्वानन भारती के बाद सबसे बड़ी बेंच यही है केश्व व्यक्ति के व्यक्तित्व विकास के क्या है ग्यारेंटर है ऐसा सुप्रिम कोट ने कहा प्रेम शंकर बनाम दिल्ली प्रशाशन मूल अधिकार ही मानव अधिकार भी है एम नागराज बनाम भारत संग 2007 स्वतंत्र समाज के लिए अनिवार्य स्वेधानिक मुल्य जिनके प्रतिय प्रसंग में मूल अधिकारों की प्रमुक विशेष्टा है यह राज्यों पर क्या लगाता है प्रतिबन जैसे राज्यों से कहता है कि आप किसी एक व्यक्ति को एक ही सजा के लिए एक ही दंड के लिए दो बार सजा नहीं दे सकते यह राज्य को कहता है कि आप उस के सम्मान की रक्षा करेंगे ये राज्य से कहता है कि आप उसको किसी भी प्रकार के भेदबाव का सामना करने से सामना करने नहीं देंगे आप उसके साथ समानता का व्योहार करेंगे ये राज्य से कहता है कि उसका शोशन ना आप खुद करोगे ना किसी को करने दोगे तो र राज्य पर एक प्रकार से क्या लगाता है प्रतीबद यह अधिकार नकरात्मक और सकरात्मक दोनों हैं सकरात्मक का मतलब है कि राज्य सभी के साथ समान व्यवार करेगा और नकरात्मक का मतलब है कि राज्य जन्म धर्म वंश जाती के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नह नहीं कर सकता तो नहीं कर सकता वो नकरात्मक अधिकार हो जाते और जिसमें राज जी ये करेगा उसे कहते सकरात्मक अधिकार संसत के द्वारा संशोधन राजनितिक लोकतंत्र की स्थापना और वाद योग्य हैं इसका मतलब यदि यह आपको नहीं मिल रहे हैं तो आप सीध अगर कही पर भी जगड़ा हो तो fundamental rights किसी भी DPSP के मामले से ज्यादा प्रभावी माने जाएंगे भले ही सुप्रिम कोट ने कहा है कि दोनों एक दूसरे के लिए जरूरी है लेकिन अगर किसी विवाद में ऐसी बात आ भी जाए तो fundamental rights की वरियता priority ज्यादार रहेगी भारत में पहले साथ अधिकार थे लेकिन अब केवल 6 अधिकार ही मूल अधिकारों के रूप में माने गए है article 31 नाम का जो संपत्ति का अधिकार था वो पूरी तरह से अब समाप्त करते हुए उसे केवल एक सवेधानिक अधिकार के तहत article 300A में शामिल किया गया तो भारत में जो 6 अधिकार हैं हम उसके लिए ट्रिक्स याद रखते हैं कि समता ने पतंत्रता के लिए शोशन के विरुद्ध धर्म की शिक्षा देकर उसका उपचार किया तो पहला अधिकार दूसरा अधिकार तीसरा अधिकार शोशन के विरुद्ध चौथा अधिकार पाचवा अधिकार शिक्षा अल्प संक्यक के लिए और अंतिम अधिकार उपचार आर्टीकल 32 तो यदि हम बातचीत करें तो हमारे देश में 6 अधिकार हैं सिक्वेंस पर गौर करेंगे सबसे पहले हैं समता का अधिकार यहाँ पर अगर हम बातचीत करें तो यहाँ एक नंबर भी मैंने दिया हैं 54-24-201 पांच का मतलब होगा समता के हमारे पास पांच अधिकार हैं 14-15-16-17-18 फिर 4 का मतलब है कि स्वतंत्रता के हमारे पास 4 अधिक दो का मतलब है शोशन के विरुद्ध 23 और 24 चार का मतलब है कि धर्म के लिए हमें 4 मिले हैं 25-26-27-28 दो का मतलब है 29 और 30 जो अल्प संक्यक समुदाय के लिए 0 का मतलब आर्टिकल 31 जो कि अब खत्म हो गया और 1 का मतलब है उपचार आर्टिकल 32 तो अगर हम बातचीत करें रिक्षा देकर उपचार किया समता समानता की बारे में सरकार को दिशा निर्देश देगी और सरकार इन दिशा निर्देशों के लिए कानून भी बनाएगी आर्टिकल के फंडामेंटल जो राइट्स हैं उन्हें लागू करने के लिए सरकार कानून का सहारा भी लेगी जै संत्रता का अधिकार, तीसरा, शोशन के खिलाप, शोशन के खिलाप मतलब जो मानव तसकरी से लेकर कई सारे मामले हैं, फिर उसके बाद धर्म जिसमें हम धर्म के नाम पर कोई भेदभाव नहीं करवाएंगे, अल्प संकेको की रक्षा और फिर उपचार का अधिकार, सुप्रीम कोट में सीधे तोर पर जा सकते हैं, नौर्मली किसी भी मामले में हम डाइरेक्ट सुप्रीम कोट जाने के अधिकारी नहीं हैं, पहले हम FIR करते हैं, डिस्ट्रीक कोट जा सकते हैं, फिर हाई कोट, लेकिन ऐसे मामले में हम सीधा सुप्रीम कोट जाने के अधिक रखते हैं, निम्नलिकित मूल अधिकारों के किस सवर्ग में अन्टचेबलीटी के रूप में किये गए विभेदन के विरुद्ध सरक्षन मिलेगा, अन्टचेबलीटी समानता की बात करता हैं, तो आंसर आना चाहिए ता ओप्षन, D, किस में आना चाहिए, समता का, आर्टीकल 17, समता 14 से लेकर, 14 से 18 का मतलब हो जाएगा कि सत्रवा उसी में शामिल होगा, फिर 31 वा जो आर्टीकल है, जिसे 44 सविधान संशोधन 1978 में, किनकी सरकार्ती मोरार जी देशाई की, उन्होंने इसको हटाया, क्योंकि पूरे जगडे की जड़ यही था, भूमी सुधारों को गती देने के मकसद से, आर्टीकल 301 के तहत, देखो 31A में पहले यह जो लिखा गया था, कि सरकार किसी भी नागरिक की संपत्ती नहीं चीन सकती, पर जमिनदारों की संपत्ती तो चीनी गई न, तो जमिनदार पहुच जाते थे, पर फिर बाद में 31A, B, C, ऐसे कई जोड़े गए, जिसमें लिखा गया कि जमिनदारी प्रथा को खत्म करने के लिए जो जमीने चीनी जाएगी, सरकार उसका मुआउजा नहीं देगी, तो फाइनली उसको पूरी तरह से खत्म किया संशोधन 44-1978 और मुरारजी देशाई की सरकार ने फाइनली जगडा रियल में यहां जाकर खत्म होता है, पिर 2021 में सिविल सर्विस का सवाल है, भारत में संपत्ती के अधिकार की क्या इस्तती वर्तमान में है, ओभियसली कन्फम है कि अभी मूल अधिकार तो नहीं है, तो हम कहेंगे कि यह विधिक अधिकार है, जो केवल नागरी को को प्राप्त है, यह विधिक अधिकार है जो किसी भी व्यक्ति को प्राप्त है यह मूल अधिकार है यह तो खतम हो गया यह न तो मूल अधिकार है भई हमारे देश में संपत्ति का कानूनी हक मिलता है की नहीं तो यह तो खतम हो गया अब सवाल यह है केवल नागरी क्या हमारे देश में FDI के म अध्यम से जमीने ली जाती है की नहीं, क्या हमारे देश में विदेशी लोगों को किसी पर्टीकुलर जगह पे अपना कुछ भी संस्तान खोलने के अनुमती है की नहीं, डोमीनो वाले ने कई सारी चीजे खरीत के रखी हुई हैं, तो ये कैसा अधिकार है जो सभी को रहेगा भारत में, फिर 2021 में संसत के 44 वे संचोदन अधिनियम द्वारा निमनल इखित में से किसे विलोपित किया गया, कौन सी एक्जाम का है, सीडियस का है, मूल अधिकार नागरी को और गेर नागरी, नागरी को को सारे अधिकार है वैसे, सारे, लेकिन हमें याद रखन वे अधिकार जो गेर नागरी को को भी है, जैसे मैंने लिखा 15, 16, 19, 39, तो ऐसा मत सोचना कि ये नागरी को को नहीं है, नागरी को को तो सारे हैं, पर ये ऐसे अधिकार हैं, जो केवल और केवल नागरी को को हैं, मतलब ये अधिकार भारत के अलावा किसी दूसरे नागरी को नहीं मिल सकते ये केवल उन आगरिकों के लिए हैं जो भारत में ही रहते हैं और जिनको भारत की सिटिजनशिप मिली हुई है याद रखने का सिंपल तरीका 15-16 के बाद डबल पर चले जाओ 15 का डबल लगबक 30 तो 15-16-29-30 बीच में एक आ जाता है 19 स्वतंत्रत अभिवेक व्यक्ति का जो भाषन का अधिकार है कोई भी विदेशी व्यक्ति अपनी मर्जी से यहां कुछ भी बोल कर नहीं जा सकता है वो अधिकार हमने उसको नहीं दिया है तो 15-16-19-29-30 क्योंकि 29-30 अल्प समुदाय को लिए हैं और वह केवल भारतियों को ही उपलब्द रहेगा बाकी तो सभी अधिकार भारतियों के पास है लेकिन ये वो अधिकार है जो किसी विदेशी को मिलने वाले नहीं है निमनलिकित में से कौन से अधिकार गेर नागरी को के लिए उपलब्द हैं CDS 2021 का सवाल है सबसे पहले तो freedom of speech क्या एक होगा क्या ये गेर नागरी का तो है यी नहीं मतलब A option हट गया B option आप हटा दीजे आप हट गया है B हटा दीजे देखो अब दो में तो सोचो ही नहीं वो है ये लडाई तीन की है अन्तकरन की स्वतंत्रता freedom of conscience का मतलब अन्तकरन की स्वतंत्रता मतलब सीधा कहें कि अन्तकरन मतलब simple सा शब्द कहें यहां पर अपने इश्ट को मानने के लिए आप जो भी रास्ता अपनाना चाहते हैं मतलब article जो भी हमारे धर्म से जुड़े हुए हैं आंसर आना चाहिए क्योंकि 25 से लेकर 28 के जो अधिकार हैं वो सभी के लिए हैं अल्प संख्यकों के लिए जो 29-30 हैं वो सुरक्षा के उपाय हैं न कि धर्म को मान्यता देने वाले तो आंसर आएगा केवल और केवल ओप्षन से अब आते हैं एक एक आर्टीकल पर 12 से लेकर 35 में सबसे पहले आर्टीकल 12 में इस बात की परिभाशा दी गई हैं कि राज्य किसे कहते हैं क्योंकि राज्य की परिभाशा इसलिए स्पस्ट करनी पड़ी क्योंकि अंतरराश्टी स्तर पर हम जानते हैं कि राज्य का मतलब कुछ और होता है जिसमें चार चीजे होती है राज्य में उधर यहां उस जगह पर PSIR में जन संक्या, निशित भुगोल, एक संगटित सरकार और संप्रभूता लेकिन यहां पर सविधान निर्माताओं ने लिखा, राज्य का मतलब कोई भी राज्य की संस्ता, कोई भी राज्य का इंस्टिट्यूट जैसे मुझे बता ना, मान लिजे कि एक सरकारी स्कूल है, तो क्या वो राज्य होगा? जी हां, क्योंकि वो सरकार का है, तो राज्य के अंदर, मतलब उस सरकारी स्कूल के अंदर भी इन मूलबूत अधिकारों का उलंगन नहीं हो सकता मान लिजे कि आप डियम के ओफिस में गए, तो याद रखेगा, डियम का ओफिस एक इंस्टिट्यूट ही है, वहां भले ही व्यक्ति आते जाते रहेंगे, लेकिन ओफिस तो उसी जगह पर रहेगा, तो एक स्टेबलीटी होती है राज्य के भीतर, तो राज्य में सभी लो मतलब आर्टीकल 12 यह कहता है कि यह जो मूल अधिकार है, इनका उलंगन कहां नहीं होगा, इस आर्टीकल 12 के तहत परिवाशित किये गए, राज्य के अंदर, यहां अगर मैं किसी को भगा दू, तो क्या यह उलंगन होगा, नहीं, क्योंकि यह राज्य से पोशित संस्ता न तो वो राज्य की संस्ता है और अगर वो प्राइवेट हैं तो वो बिना पैसो के आपको भगा सकता है क्यूंकि उसके पास अधिकार अपने रहेंगे। कि मेरे अधिकारों का उलंगन हुआ है तब सुप्रीम कोट ने निर्णय दिया कि उस व्यक्ति के स्वस्त की रक्षा का दाईत्व सरकार का था इसलिए प्राइवेट का जितना बिल बना है वो सरकार भरेगी। पास सीट या हमारे पास जगह नहीं है। अगर हम बात करें तो आर्टीकल 12 में पार्लियामेंट भारत की सरकार, राज्य विधानमंडल, राज्य सरकार और इस्थानी अधिकारी। दियम का ओफिस पुलिस स्टेशन राज्य है या नहीं, वो भी एक राज्य ही कहलाएगा। तो आर्टीकल, कुश्चन पर आते हैं पहले, ये सीडियस एक्जाम 2 क्यूंकि दो सीडियस के एक्जाम होते हैं, एक मैथमेटिक्स वाल और एक विधाउट मैथमेटिक्स वाल। भारत के सविधान के आर्टीकल 12 में यथा परिभाशित शब्द राज्य का सही अर्थ निम्न में से कौन सा है। ये वो सवाल है जिनके कट पेस्ट होने की पॉसिबलिटी है। आंसर, आप देखो ये बड़िया सवाल है, मैं ये कह रहाओ कि अगर ये सवाल पूछ लिया जाए न, तो शायद ही आपको क्या लगता है कि C और B में कई लोग कन्फ्यूज होंगे, पर जिनको सच में समझ में आएगा कि राज्य का मतलब क्या रहेगा, सभी प्रकार की व कोई सरकारी होस्पीटल वह राज्य की परिभाशा में आएगा, फिर अर्टिकल बारा में हमारी जुडिश्री क्या कहती है, नरेश बना महारास्ट राज्य उन्निसो सड़ सट, सुप्रिम कोट ने इस पश्रुप से यह नहीं बताया, कि न्याय पाली का अर्टिकल बारा क कि अंतरगत राज्य की परिभाशा में, यह देखो अब यहां थोड़ी जिदो बदमाशी है, मतलब महोदय गये, महोदय राज्य की अंतरगत सब आ गया, पर सवाल है आप राज्य हो की नहीं हो, तो सुप्रिम कोट ने कहा, हम राज्य है या नहीं से कोई प्रभावनी फिर ए आर अंतुले बनाम आर्यस नायक 1988, इससे कोई अंतर नहीं पड़ता कि न्याय पाली का राज्य की परिभाशा में आती है या नहीं, किन्तु न्याय पाली का कर सकती है, मतलब न्याय कर सकती है या अधिकारों का रक्षन कर सकती है, मतलब अभी भी सुप्रिम कोट इ राज्य की परिभाशा में नहीं है किन्तु इसके बावजूद उस पर नागरिक के मूल अधिकारों के सरक्षन और सविधान के दाइरे के भीतर अपनी शक्तियों का प्रयोग करने की इसका मतलब बहुत बड़ा प्रश्न बन सकता है अगर कन्फ्यूजन करना हो तो D option में एक और option जोड़ दो E और लिख दो न्याय पाली का तो पहली बात किलियर हुई कि न्याय पाली का राज्य का हिस्सा वो मानने को तयार नहीं है हाँ वो बस इतना कहरें कि मैं कसम खाती हूँ कि सविधान के दाएरे में रहकर तुम्हारा कभी शोशन पर अगर कोई ज्यादा बोले तो एक रुपए की पैनल्टी लगा दूंगी याद आ रहे हैं तो एक तरीके से अब प्रत्यक्ष रूप से तो कही न कही चीजे हुई लेकिन कहा गया कि मैं सरक्षक हूँ और सरक्षक होने के नाते मैं राज्य की परिभाशा में नहीं हूँ वास्तविक रूप में यहां होना चाहिए था कि यदि मेरे द्वारा भी कभी उलंगन हो तो मैं भी राज्य की परिभाशा के तहत उस उलंगन के लिए शमाप्रार् यह अमेरिका में ऐसा है कि किसी व्यक्ति को यदि कोई भी न्यायपाली का दंड दे दे और बाद में पता चले कि उसने अपने जिंदगी के 10 साल जेल में गुजारे लेकिन वो कोई अपराधी नहीं था तो मुआउजा देना पड़ता है भारत में ऐसे कई मामले हैं जहां कोई प्रावधान नहीं है तो फाइनली ग्लियर हुआ कि भारत के राज्य की परिभाशा में न्यायपाली का नहीं है प्राधीकारी अथोरीटी का मतलब होता है अजय हासिया बनाम खालित मुजीब प्रतेक समु जिसे सरकार की ओर से वेतन मिले वो सरकार की अथोरीटी तो वो अथोरिटी है या आर्थिक दंड देने कि उसके पास शक्ती हो तो वो सरकार की अथोरिटी मानी जाएगी फिर आर्टिकल 13 ये बहुत ही विवादा इस्पद रहा और इसी विवाद ने बेसिक स्ट्रक्चर की शक्ल ली आर्टिकल 13 में हमारे सविधान निर्माताओं एक अजीब सी बात लिखी है और वो बात ये है कि संसद ऐसा कोई कानून या विधी नहीं बना सकती जो नागरिक के मूल अधिकारों को सीमीत या समाप्त करती हो अब सवाल है कि विधी और कानून तो नहीं बना सकती ये किलियर हुआ और अगर कोई कानून बन भी जाये त उसे मूल अधिकारों के हनन के आधार पर शुन्य गोशित कर दिया जाएगा, पर सवाल है, क्या इंडियन कॉंस्टिटूशन में जो अमेंडमेंड होता है, संशोधन, क्या वो संशोधन कोई विधी या कानून है या नहीं, विधी या कानून तो वो भी माना जाना चाहिए परध्यान से सुनेंगे, सज्जन सिंग बनाम भारत राज्य कोई या सबसे पहला शंकरी प्रसाद, बनाम भारत राज्य जगडा है आर्टीकल 13 में विधी नहीं बनाई जा सकते, और 368 सविधान संशोधन की शक्ती है, सविधान संशोधन के माध्यम से 13 में संशोधन हो सक तो सवाल खड़ा हुआ कि महोदय ठीक है, कानून नहीं बना सकती, संशोधन कर सकती है कि नहीं, तो पहला मामले में सुप्रीम कोट कहती है शंकरी प्रसाद में कि 13 अलग है, 368 अलग है, 368 से तो 13 भी बदल दिया जा सकता है, 13 कोई बहुत महतुपुर्ण नहीं, सज्जन सिंग मामले में भी सुप्रीम कोट कहती है कि 13 और 368 अलग है, बस गोलकनात के मामले में सुप्रीम कोट अचानक कह देती है कि महोदय ये क्या बकवास लगा के रखी है, विधी, कानून, सविधान, संशोधन सब एक ही है, और किसी भी तरीके से मूल अधिकारों मे नहीं हो सकता, लेकिन जैसे ये मामला आता है, उसके बाद पूरे देश में हल्चल अलग ही हो जाती है, वो सभी लोग गड़े मुर्दे जाग उट्टे हैं, कि हमारी जमीने अब फिर से मिलने का मौका मिल गया है, और माहोल ही बदल जाता है, फाइनली केशवानन भारती मामले में अंतिम निर्नाय करते वे सुप्रीम कोट कहती हैं, तेरा अलग हैं और 368 अलग हैं, कानून और विधी नहीं बना सकती, लेकिन सविधान संशोधन कर सकती है, मतलब मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है, केवल तविधान संशोधन के माध्यम से ही, संशद ऐसी कोई विधी नहीं बनाएगी, जो नागरिकों के मूल अधिकारों का उलंगन करती हो, यदि संशद इस प्रकार की कोई विधी बनाती हैं, तो वो मूल अधिकारों का उलंगन करने की मात्रा तक शुन्य होगी, सविधान का संचोधन विधी की परिभाशा के दाइरे में नहीं है, विधी का बल रखने वाली ये थोड़ी सी ध्यान से सुनेंगे, विधी का बल रखने वाली कोई प्रथा, रूधी, नियम या अध्यादेश भी सम्मिलित है, जैसे विधी प्रथा का मतलब होता है, जैसे क मामला था वो कई पीडियों से चला रहा है पर सुप्रीम कोट में जब महिलाए इस मामले को लेकर गई तो उने का ये तो हमारे समता का उलंगन हुआ हमें अंदर नहीं जाने दे रहे हैं मतलब ये तो पूरी तरह से विभेद हो रहा है और क्यूंकि मंदिर एक सार्वजनिक जगह हैं वो किसी व्यक्ति विशेश की पूरी तरह से संपत्ति तो मानी नहीं जा सकती तब सुप्रीम कोट ने का कि अच्छा ये जो प्रथा हैं ये मूल अधिकारों का क्या कर रही हैं उलंगन तो कोई प्रथा भी यदि उलंगन करें तो सुप्रीम कोट उस प्रथा को शुन्य करार दे देंगे कोई नियम उलंगन करें शुन्य कर दिये जाएंगे बस मूल अधिकारों का उलंगन या समापन किस तरीके से हो सकता हैं स्तविधान संशोधन के माध्यम से अध्यादेश का मतलब होता है एक कानून जो की 123 के तहत देश में बनाया जाता हैं हमारे राष्टपती किसी विशेश परिस्तितियों में उसे निर्मित करते हैं वो अध्यादेश भी मूल अधिकारों का हनन नहीं कर सकता मूल अधिकारों को संशोधित करने का बदलने का सीमित करने का सरकार के पास केवल एक तरीका है और वो है सविधान संशोधन आर्टिकल 13 का प्रभाव भूत लक्षी नहीं है, भूत लक्षी का मतलब होता है, पुरानी तारीक से लागू होने वाला नहीं है, सविधान लागू होने से पहले भारत में लागू वह कानून जो मूल अधिकारों का उलंगन करते हैं, वह स्वत ही शुन्य नहीं होते माननिय सुप्रिम कोट कह रही हैं कि हमारे देश में कई सारे CRPC और IPC के कानून आज भी ब्रिटीशर्स के हमने लेकर रखें जो ब्रिटीशर्स ने हमारे देश में लागू किये थे अगर वो मूल अधिकारों का हनन कर रहे हैं तो वो अपने आप शुन्य नहीं होंगे जब तक कि मेरे पास तुम उसको लेकर नहीं आओगे मतलब मान्य सुप्रीम कोट ये कह रही हैं कि मैं जब तक ना कहूँ पुराना कोई कानून शुन्य नहीं माना जाएगा भले वो मूल अधिकारों का हनन भी यू ना करे तो हम इसे कहेंगे कि भूत लक्षी प्रभाव नहीं है बलकि वो तभी शुन्य माने जाएंगे जब सुप्रीम कोट या हाई कोट इस प्रकार के कानून को शुन्य गोशित करे इसका तात्पर है कि IPC, CRPC जैसे कानून जो सविधान लागू होने से पहले के बने हैं और आज भी विद्यमान है इन कानूनों का कोई प्रावदान जो भागतीन के विरुद्ध अत्वा सविधान के विरुद्ध होने के बावजूद भी तब तक लागू रहेगा जब तक सक्षम न्यायल है उसे अवेद गोशित ना करे प्रतक करनियता का सिध्धान गोपालन बना मदरास राज यदी कोई कानून मूल अधिकारों का उलंगन करता है ये बड़ा इंपोर्टेन है इसको बस ऐसे समझो कि कोई भी कानून यदी मूल अधिकारों का वाइलेशन करेगा तो पूरा कानून शुन्य नहीं होगा केवल उतना हिस्सा शुन्य होगा जितना वाइलेशन कर रहा है इसे ऐसे समझो कि एक सेव है उसका कुछ भाग खराब हो गया है तो पूरा सेव फेका नहीं जाएगा उतना हिस्सा काट कर उस सेव का उपयोग किया जाएगा मतलब कानून पूरी तरह से खत्म नहीं होता मूल उलंगन कर रहा हो तब भी केवल वही खत्म होगा जो हिस्सा उलंगन करेगा उस यदि कोई कानून मूल अधिकारों का उलंगन करता है तो समस्त कानून को शुन्य घोशित नहीं किया जाना चाहिए बलकि कानून के केवल उस भाग को शुन्य घोशित किया जाना चाहिए ज एक उधारन अगर हम देखे तो दल बदल वाला कि भई दल बदल वाले में एक सविधान के दाइरे का उलंगन हुआ अध्यक्ष को अंतिम निर्णय लेने की ताकत हुई तो हमने का भई ये तो गलत हैं अंतिम निर्णय नहीं होगा हमारे पास सुप्रीम कोट में लोग आ सकत हैं तो हमने केवल उतने प्रावधान को समाप्त किया पर दल बदल का कानून पूरा खत्म नहीं हुआ सिंपल सा है कि जो चीद सविधान के दाइरों का उलंगन करेगी उतना ही हिस्सा खतम माना जाएगा बाकी तो हिस्सा चल जाएगा फिर एक मामला है आच्छा दन का सविधान भीकाजी बना मध्यप्रदेश राज्य उन कानूनों के संबंद में जो सविधान बनने से पहले बने थे और वर्तमान में भी लागू है जैसे मान लीजे कि कोई कानून है और वह मूल अधिकारों का हनन करता है और मान लीजे वो मेरे पास आया तो मैंने का कि अगर संसद उस हिस्से को हटा दे उस कानून के जो मूल अधिकारों का हनन कर रहा था तो फिर बाद में उसके हटने के बाद वो कानून सामान लागू किया जा सकता है आच्छादन मतलब उस पर मूल अधिकारों की पढच्छाई आ गई और इस कारण से वह निश्क्रिय हो गया लेकिन अगर वह मूल अधिकारों के उलंगन वाली बात हटा दो तो फिर वह कानून पुन लागू किया जा सकता है लेकिन ये कौन से कानून पहले के आजादी से पहले के जो पस्तित है सविदान लागू होने से पहले मौजुद ऐसा कानून उन कानूनों के ऐसे प्रकार के कानून पर मूल अधिकारों की छाया आ जाती है और वह निश्च प्रभावी हो जाते हैं लेकिन अगर वो उतना हिस्सा अटा दो तो वापिस प्रभावी हो जाएंगे। कालांतर में जब सविदान संचुन रत्वा उन कानूनों में संचुन द्वारा वह भाग मूल अधिकार रत्वा सविदान की अनुकूल हो जाता हैं तो वह पुनसक्रिय और प्रभावी हो जाते हैं। सीडियस 2018 अध्यादेश भूत लक्षी हो सकता अध्यादेश ओर्डिनेश वैसे तो अध्यादेश हम पढ़ेंगे तब ज्यादा बेटर हम इसका जवाब दे सकते हैं। कोन से कथन सही है। पहले तो दूसरा तो गैरेंटेड हैं, एलिमनेशन पर आते हैं। दूसरा गैरेंटेड है तो भी तो बिलकुल भी नहीं हो सकता क्योंकि विधी की परिभाशा में अध्यादेश भी शामिल है। क्या राश्टपती द्वारा सविधान में संशोधन हे तू अध्यादेश जारी नहीं किया जा सकता। सविधान संशोधन इकलोती ऐसी ताकत जिसमें लोक सभा और राज्य सभा बिलकुल बराबरी में हैं। क्या ऐसा कोई सविधान संशोधन याद आरा देखो। क्रशी कानून एक कानून होता है। कानून का मतलब होता है साधरन सी बात। क्या सविधान संशोधन को अध्यादेश के माध्यम से लाया जा सकता है। और तीसरा अध्यादेश भूत लक्षी हो सकता है। भूत लक्षी मतलब आज राष्टपती एक कानून बताएं और कहें कि एक कानून आज से नहीं तीन साल पहले से लागू हो जाएगा। भूत लक्षी तो मेरे हिसाब से होना चाहिए। आए देख लेते हैं। मुझे भी मतलब है सवाल का जवाब। आँसर है उप्र्यूक्त सभी क्योंकि अध्यादेश कानून की बात्चीत है और कानून पिछली डेट से लागू कि ये जाते हैं। अध्यादेश कानून से जुडी हुई बात्चीत है लेकिन सविधान संशोधन में कोई अध्यादेश नहीं आ सकते। तो आँसर आना चाहिए था उप्र्यूक्त तीनों फिर रिपीट कर रहा हूँ भूत लक्षी का मतलब राष्टपती किसी कानून को जैसे क्रिशी कानून ले लीजे और क्रिशी कानून को आज साइन करें। लेकिन कहें कि ये दो हजार सत्रा से लागू माने जाएंगे, तो ये हमारे देश में सुश्वरोक्ती हैं। आंसर आएगा तीनों ही बाते इसमें सही होगी। अब आते हैं आर्टिकल 14, हमारे देश का पहला मूल अधिकार, समता का पहला ही आर्टिकल, समानता या समता के अधिकार का पहला आर्टिकल, जो राज्य को बताता है कि आप विभेद नहीं कर सकते, विधी के समक्ष सम्ता और विधियों का समान सरक्षन, राज किसी विधी के समक्ष सम्ता से या विधियों के समान सरक्षन से वंचित नहीं करेगा. विधी के समक्ष समता अगर नकारात्मक देखी जाए मतलब राज्य ऐसा नहीं करेगा तो ये ब्रिटिश अउधारना हैं किसी भी व्यक्ति के पक्ष में विशेश अधिकार का अभाव हैं सभी व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार और यही कहलाता है विधी की सर्वोच्चत समझेगा इसे दो प्रकार की समता होती है कि राज्य ऐसा नहीं करेगा और दूसरा कि राज्य ऐसा करेगा तो राज्य ऐसा नहीं करेगा ये ब्रिटिशर कंसेप्ट है और राज्य ऐसा करेगा अमेरिकन कंसेप्ट है तो निगेटिव कंसेप्ट कहां से आया हैं ब्रिटेन जिसमें हम कहेंगे कि राज ऐसा नहीं कर सकता कि किसी को केवल जाती धर्म के आधार पर मना कर दे। साथ कानून के सामने समानता का व्यवहार करेगा और उधर क्या हैगा राज किसी को जाती धर्म किसी भी आधार पर विभेद करने का प्रयास नहीं करेगा तो वो नहीं है और यह हाँ है पर बाते दोनों की एक हैं कानून के सामने सभी लोग बराबर हैं पर दोनों को कई बार नेगेटिव पॉजिटिव में लेया जाता है जहां समान और असमान के बीच अलग व्यवार होता है आर्टिकल 14 लागू नहीं होता तरक संगत वर्गी करन को स्विकृत वर्गी करन विवेक शुन्य बनावटी नहीं होना चाहिए मतलब समान और समान के बीच अलग व्यवार जैसे हम जानते हैं कि पुलिस तो पुलिस में एक होता है कि उसका जो हाइट होनी चाहिए वो इतना होना चाहिए फिर उसके सीने की चवडाई की बात आएगी तो यहां पर पुर्षों के लिए लगेगा महिलाओ के लिए वो नहीं रहेगा तो इसका मतलब राज्य तरक संगत वरगी करन कर सकता है पर वोह बनावटी नहीं होना चाहिए फिर विधाई का कार्यपाली का द्वरा निर्मी तत्वा क्रियानवित कानून किसी भी अधिकारी को उस कानून को लागू करने के लिए नियंत्री शक्तिया प्रदान नहीं करता अर्थात कानून को उसी मात्रा में उसी दाइरे तक लागू किया जा सकता है जिस मात्रा या सीमा तक लागू करने के लिए सक्षम अधिकारी को सशक्त किया गया इसको ऐसे समझो कि भई जो DM है उसकी ताकत जितनी है वो उतना ही समानता ला पायेगा। उसके पास सेकेटरी के बराबर की ताकत नहीं है। सुप्रीम कोट का ये निडने हैं, समानता का मतलब ये नहीं हुआ कि एक साधारन सा व्यक्ति भी समानता को लागू करने के लिए शक्ती की असीमित मात्रा का उपयोग करें, जैसे डिस्ट्रिक कोट समानता लाने के लिए जितनी उसकी ताकत हैं, उतनी ही ताकत से समानता ला पाएगा ऐसा नहीं है कि डिस्ट्रिक कोड की ताकत सुप्रिम कोड के बराबर की हो जाएगी केवल किस बात के लिए समानता लाने के लिए विवेखिन या अमर्यादित तरीके से कानून को लागू करना आर्टिकल 14 का उलंगन सिविल सर्विस 2021 अनिर्देशित और अनियंत्रित देखो बहुत कठिन सवाल है रियल में अभी तो आपको लग रहा है कि ठीक है बहुत हो गया उत्तरा जाएगा लेकिन मुझे नहीं लगता है कि 2021 का ये जो सवाल था लोग उत्तर तब निकाल पाए होंगे तो अगर किसी भी प्राधिकारी को अनियंत्रित विवेख अधिकार दे दिया जाए तो भारत के सविधान के आर्टिकल में किसका उलंगन माना जाएगा आर्टिकल 14 क्योंकि आप समानता के नाम पर किसी भी संस्ता को उसकी शक्ती से ज्यादा शक्ती नहीं सौप सकते आर्टिकल 14 खुले तोर पर कहता है कि समानता लानी जरूर है लेकिन समानता लाने के लिए आपके पास असीमित शक्ती नहीं है जितनी है उतनी ही प्रयास करिये अन्यता वो शक्ती उपरी संस्ता उस जगह पर उपलब्ध कराएगी तो आर्टिकल 14 इस सवाल की बात है कि विवेखिन और मर्यादित तरीके से कानून को लागू करना आर्टिकल 14 का उलंगन है पिर सीडियस एक्जाम 2021 भारत के राज्य शेत्र में विधी के समक्ष समता अत्वा विधी के समान सरक्षन की गैरेंटी भारत के सविदान के किस आर्टिकल के अंतरगत है आंसर चौदा ये आजाना चाहिए सभी को अब आते हैं आर्टिकल 15 समता के अधिकार का दूसरा आर्टिकल समता में टोटल पांच आर्टिकल है धर्म मूलवंश जाती लिंग जन्मस्थान के आधार पर विभेद का मतलब राज्य को ये अधिकार नहीं है कि केवल केवल जैसे आपने मान लेते हैं कि मध्यप्रदेश PCS का फॉर्म भरा और मध्यप्रदेश PCS ने वो फॉर्म इसलिए रिजिक किया क्योंकि आप यूपी के हैं तो आप कहां जा सकते डायरेक सुप्रीम कोट कि भई राज्य मेरे उपर केवल इसलिए मेरा फॉर्म रद्ध कर रहा हैं क्यूंकि मैं दूसरे राज्य का हूँ तो ये तो किसका उलंगन है मूल अधिकार आर्टिकल 15 का राज्य किसी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, मूलवंश, जाती, लिंग, जन्म इस्थान या इन में से किसी के आधार पर कोई विभेद तो फिर NDA की भरती में केवल लड़कों की भरती क्यूं इसे फिर सुप्रीम कोट ने सुधारा और कहां कि अब NDA की भरती में भी लड़किया आएगी और उसी लिए क्यूंकि केवल आपने उसे मना क्यूं किया था लिंग के आधार पर कोई नागरी केवल धर्म मूलवंश जाती लिंग जन्मिस्पान या इन में से किसी के आधार पर दुकान स्तार्वजनिक भोजना लें होटल स्तार्वजनिक मनुरंजन के स्थान में प्रवेश करता हो और केवल इस आधार पर विरोत करेगा तो वहां भी मूल अधिकारों क उलंगन माना जाएगा इन जगहों पर भी मूल अधिकारों का उलंगन भली वो प्राइवेट क्यु ना हो ये क्यूं किया सरकार ने क्यूंकि हमारे देश में जातीगत बहुत सारे दुराग्रह थे तो इसलिए सम्ता का मतलब केवल हम लोग ही नहीं अगर कोई प्राइवेट संस्ता भी जिसकी दुकान, जिसका भोजनाले, जिसका होटल या सारवजनिक मन्दुरंजन का स्थान वो आपको बाहर नहीं निकाल सकता केवल किस इस आधार पर पर आप मानलो सिनेमा हॉल में गए पैसे नहीं, टिकेट नहीं तो वाँ होटल में खाना खा लिया, पैसे नहीं दिये, तो वो पिटाई कर सकता है, पैसे पिटाई करने का अधिकार कहीं नहीं है, पूर्णत या अंशतर राज्य निधी से पोशित या साधारन जनता के लिए प्रयोग समर्पित कुए, तालाब, इस्नान घाट, सड़के, सार्वजनिक समागम के स्थान के उप्योग के संबंद में भी, किसी भी निर्योग्यता, दाईत, वा निर्बंदनिया, शर्त के अधीन, पर मान लीजिए, मैंने अपने मकान में अपने लिए कुवाख होदा है, क्या वहाँ मैं लोगों को रोग सकता हूँ की नहीं, क्योंकि वो मेरा अपना नीजी है, या तो वो राज्य की निधी से पोशिटप समझना, मान लोग की सरकार ने, किसी गरीब को खेत में कुवाख होदने का, एक तरीके से पैसा दिया, अब उस कुवे को केवल वह इसले नहीं, किसी को मना कर सकता है, क्योंकि वो विशिष्ट जाती का है, और अगर ऐसा हुआ, तो फिर उसके खिलाब भी कारवाई की जा सकती है, राज्य द्वारा महिला और बच्चों के लिए विशेश प्रावधान किये जा सकते हैं, राज्य सामाजिक और सेक्षनिक दृष्टी से पिछडे वर्ग और SCST के लिए विशेश प्रावधान कर सकता है, ये चौथी बात कब जोड़ी गई, 1951 के पहले सविधान संशोधन के तहत, तो आर्टीकल 15 में विभेत पूरी तरह से नकारा गया और आर्टीकल 14 में कानून के सामने समानता की बात चर्चाए की गई है, पाचवा, राज्य सामाजीक और सेक्षनिक दृष्टी से पिछड़े वर्गों के तथा सरकारी और प्राइवेट शिक्षन स्तंस्तानों में आरक्षन का प्रावधान कर सकता है, कब जोड़ा गया ये, 2005 में और फिर अब लेटेश में छटवा पॉइंट जोड़ा, कि राज्य आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के उन्नती के लिए विशेश प्रावधान कर सकता है, प्राति उन्हें सरकारी तता प्राइवेट शिक्षन संस्तानों में प्रवेश के लिए भी आरक्षन प्रदान कर सकता है, कि इस प्रकार का आरक्षन 10 प्रतीशत से अधीक नहीं होना चाहिए, एक सो तीन वा सविधान संचोधन 2000, EWS, तो इसके कारण SCST के सर्टिपिकेट बनने लगें, इसके कारण OBC के सर्टिपिकेट बनने लगें, और इसके कारण EWS के सर्टिपिकेट बनने लगें, फिर रिपीट कर दें, ये दोनों ऐसे हैं, जिसमें कही न कही आर्थिक रूप सेश चीजे भी देखी गई है अब आर्थिक रूप का मतलब है कि कही वह संपन व्यक्ति ही सुईधा का लाभ ना ले ले और इसलिए जब आप UPSC का फॉर्म भढ़ते हैं तो UPSC इसमें अपडेट चीज मांगती हैं कई लोग फॉर्म भढ़ रहे तो उनके रिजेक्ट हो र लेया जाएगा कि आप ओपन केटिगरी के हैं जनरल केटिगरी के हैं अगली बार आप रिजर्वेशन के साथ भढ़ देना उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है अब समझो नहीं continue नहीं अब समझो क्या होता है मैं एक मामला बता देता हो 2013 का मामला है मेरा ही विद्यारती था IIT पास आउट था उसका इंटर्व्यू था लेकिन उसका जो सर्टिफिकेट था वह सर्टिफिकेट एक देड़ साल पुराना था और इस साल उसके पिताजी की संपत्ती OBC में क्रिमिलियर के उपर चली गई थी अब मामला ये हुआ कि भई इसको रिजर्वेशन मिले की ना मिले तो OBC आयोग तो उस समय भी था भले ही वह सवेधानिक नहीं था मामला OBC आयोग के पास गया तब OBC आयोग ने निडने दिया कि नॉन क्रिमिलियर केवल तब माना जाएगा जब निरंतर तीन वर्ष किसी व्यक्ति की आए उस क्रिमिलियर की सीमा को पार कर रही हो तभी वो क्रिमिलियर माना जाए, अन्यता उसको रिजर्वेशन के पूरे अधिकार मिलेंगे, मतलब मान लिजे कि कोई वेक्ती दो साल से क्रिमिलियर में आ रहा है, लेकिन तीसरे साल, पिछे तीसरे साल वो नौन क्रिमिलियर था, मतलब वो अभी भी नौन क्रिमिलियर ही है जब 3 साल लगातार OBC केटेगरी में वो क्रिमिलियर बनेगा तब जाकर उसके रिजर्वेशन खत्मोंगे वही नियम EWS का भी है अगर EWS में निरंतर 3 साल उसकी जो आय है वह सीमा को क्रॉस कर रही है तो फिर उसको रिजर्वेशन का हक नहीं है लेकिन 3 में से 2 साल क्रॉस कर लेकिन 1 साल नहीं कर रही है तो उसे अभी रिजर्वेशन का हक है और इसलिए इस बार UPSC के फॉर्म में पूरा किलियरली बताया कि वो 3 वडशों के आय प्रमान पत्र के आधार पर सारी चीजे होगी तो सर्टिपिकेट अगर आ गया तो मान लिया जाएगा इसलिए लेट तो भी वह सुईकार कर लिया जाएगा उसमें कोई जगडा नहीं रहेगा वही जैसे वन येर मतलब फिर से अपडेट OBC भी अब वन येर ही हो गया फिर अगर UPSC की बात करे तो वो भी अब क्या हो गया वन येर ही वैलिड अगले साल फिर अपडेट फिर आपको क्यूंकि इस बार तो डेट बता दी एक अपरेल 2022 से लेकर 21 फरवरी 2023 के बीच बना हुआ ही रहेगा तो ही वैलिड कहा है फॉर्म भरी नहीं जा रहे हैं कई बार एकसेप्ट कर ही नहीं रहा है वो इस पश्टी करन आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 इधर ध्यान दे संदर्ब में आर्थि रूप से पिछडा वर्ग कोन कहलाएगा जिसे राज्य के द्वारा समय समय पर कानून बनाकर पारिवारी काय आर्थिक अलाब और अन्य संकेतकों के आधार पर मतलब जो आर्टिकल 15 का छटवा पॉइंट था वो समय के साथ बदलता रहेगा ये क्लियारिटी ला दी हैं क् कि समय के साथ राज्य परिभाशा बदलेगा कि कोन अब गरीब है और कोन गरीब नहीं है तो आर्टिकल 15 में तो इधाये भी दी गई विभेद भी किया गया ये समता का ही प्रमान है फिर आते आर्टिकल 16 राज्य के अधीन लोक नियोजन के विशय में सभी नागरिकों के अउसर की समता मतलब अब बातचित आ रही हैं एक तरीके से नोकरियों की ये इसके पहले एक जनरल बातचित थे सरकारी नोकरी के संबन में राज्य द्वारा किसी व्यक्ती के साथ केवल धर्म, मूलवंच, जाती, लिंग, उद्भव, जन्मस्थान, निवास इन में से किस किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं हो सकता, राज्य विधी बनाकर किसी सरकारी सेवा के निवास की शर्त जोड सकता है, जैसे हर्याना में किया गया, जैसे मध्य प्रदेश में 50% का आ गया है कि MP के ही लोग रहेंगे और बाकी 50% हम बाहर के ले सकते हैं, राज्य सरकारी सेवाओं में अपरियाप्त प्रतिनिधित्व के आधार पर पिछडे वर्ग को रिजर्वेशन दे सकता है, राज्य SCST के लिए सरकारी सेवाओं में पदोन्नती में आरक्षन दे सकता है, ये शब्द ध्यान से सुनेंगे, ये बात किसकी हैं, प्रमोशन की, और प्रमोशन म इनको है, नोकरी में SC, ST, OBC, EWS सबको रिजर्वेशन है, लेकिन प्रमोशन, प्रमोशन का मतलब होता है, कि अब समझना, मान लिजे आप UPSC का एक्जाम देंगे, सारी केटिगरी के लोगों की भड़तिया होगी, लेकिन हो सकता है, कि 10 साल के बाद आपके साथ चुना गया एक ST candidate आपका senior रहेगा, ये है कानूनी रूप से, देख उसका कारण है, समझना, ऐसा मत सोचेगा कि ये निर्णय ऐसी ले लिया गया होगा, 1997 में एक रिपोर्ट आई थी, जैसे एक मंडल कमीशन बनाता, OBC के लिए, वो ऐसी एक रिपोर्ट आई थी, जिसमें ये कहा गया कि भारत में रिजर्वेशन के कारण, चीजे तो बेटर हुई, लेकिन अभी भी समानता नहीं आ पाई, हमने का अभी क्या हो गया ऐसा, तो उच्च पद, खास करके सेना में, जितने उचे पद थे, ब्रिगेडियर, कर्नल, ऐसे पदों पर बड़े मुश्किल से 700 परिवार के लोग ही अभी तक पहुच पाए थे, जबकि वो पद लगबग 7000 से ज्यादा के थे, इसका मतलब कुछ जगह पर कुछी लोग नियंतरन कायम कर चुके हैं, तो इसका मतलब है कि हमने SCST को रिजर्वेशन तो दिया, लेकिन वो सच में उतने अभी eligible नहीं हुए, कि वो ब भड़तिया तो कर हो जाती थी, लेकिन वो पदोन्नती प्राप्त नहीं कर पाते थे, और इसी को ध्यान में रखते हुए SCST को पदोन्नती में रिजर्वेशन दिया गया है, तो SCST के दो रिजर्वेशन है, एक तो नोकरी पाने के और दूसरे प्रमोशन के, यहां कुछ लो करना है, आरक्षन के संबन में कैरी फॉरवड का नियम, इस संबन में आरक्षन की 50 प्रतिशत की सीमा लागू नहीं होगी, अर्था कैरी फॉरवड आरक्षन को अलग माना जाएगा, 81 वा सविदान संचोधन, यह बता देता हूँ मैं, मान लीजे कि मध्यप्रदेश की सरक कार ने कोई डॉक्टर के पद जो भरती करने थे सरकारी डॉक्टर, उसमें ST कैंडिडेट की 12 सीटे थी, लेकिन उस साल 3 कैंडिडेट ने आवेदन किया, और 9 कैंडिडेट तो आवेदन भी नहीं किये, मतलब 12 में से केवल कितनी सीटे भरी गई, 3 कितनी बच गई, अगले साल वो ST में 9 सीटे और जुड जाएगी, अब आप ये नहीं कह सकते कि सर, इस बार तो रिजर्वेशन 54 परसेंट तक चला गया, क्योंकि उसमें 9 सीटे तो पिछली वाली है, इसका नाम रखा गया Carry Forward, फिर रिपीट कर दू, OBC, SC, ST, ऐसे किसी मामले में, अगर सीटे पिछ भरी जाएगी, लेकिन जब अगले साल भरी जाएगी, तो हो सकता है कि उनकी सीटे जनरल की सीटों से भी ज्यादा हो जाए, तो ऐसा आप ये आरोप नहीं लगा सकती कि ये तोु 50 प्रतिशत का क्या हो गया, उलंगन, क्योंकि ये उलंगन नहीं किस नियम का पालन है, शब्द किलियर हैं? चल सकता है, लेकिन दूसरे धर्म का नहीं, क्या मजजिदों में कोई दूसरे धर्म वाला? तो वहाँ पर एक धर्म की शर्त रहेगी, तो आप यह नहीं कोगे कि सर आप तो धर्म के नाम पर क्या कर रहे हो? विभेत कर रहे हो, यह अनुमती रहती है, राज्य आर्थिक और उधर वह जन्रल बात है कल्यान की, वल सम्मा पाल बनाम कोचिन युनिवर्सिटी किसी उच्च जाती, यह समझ लीजे, जड़ा इंपोर्टेन है, यह मामला पहुचा दा सुप्रीम कोट में, मान लीजे कि एक SC केंडिडेट ने, SC महिला ने सामान्य वर्ग के व्यक्ति से विभा किया, तो क्या उसका अरक्षन खतम हो जाएगा? नहीं, अगर एक सांदारन पुरुष ने SC केंडिडेट से विभा किया, तो वो SC बन जाएगा? नहीं, रिजर्वेशन के माप दंड बदलेंगे नहीं, फिर मेरा सवाल है, जनरल केटिगरी का पुरुष और मान ल खेंगे? इसके पक्ष में? नहीं, इसमें मामला पहुत चुका है, ये निर्भर करता है, क्योंकि ये विभेद हो जाएगा? अगर आप पिता पक्ष को मान रहे हो, तो इसका मतलब आप कानून में पुरुष वादी वाले हो, तो प्रिम कोट ने कहा कि ये बच्चे पर नि उसके अकॉर्डिंग, उसको रिजर्वेशन मिलेगा, तो उसके सारे सर्टिफिकेट में सरनेम वही रहेगा, जो उसके द्वारा सुईकार किया जाएगा, अब वो माता पिता निर्णाई ले लेते हैं, क्यों उसमें भई निर्णाई लिया जा सकता, तो ऐसा मत सोचना, प जानते हो, तो जानते हो, तेगो मैं तुम्हें तुम्हें चीज बता दू, चोटी जी बाग, तुम्हें क्या लग्टाई की जीवन सच में इतना सरल हैं, अब जिसे तुम्हारा डियम अमालो इस सेलेक्शन हुआ और आपको केरल कैडर मिला, तो कई बार विध्यारती आते कि सर थोड़ी मदद चाहिए, मैंने का क्या, कोई लाल या लाली, अब उधर अगर मानलो लाल, कैंडिड लाल है तो लाली, लाल है तो लाल ढूंड रहे, वो करे कि कोई ऐसा कैंडिड है, जो MP में है, और शादी नहीं हुई है, अब ये क्यू चल रहा है, क्योंकि विवा ह होने के बाद कैडर फिर पूछा जाता है, ऐसा मत सोचना कि विवा के बाद कैडर मतलब लड़की का ही बदलेगा, ये कोई समाज नहीं है, देश है, पूछा जाएगा, आप दोनों लोग केरल जाना चाहते हो, कि MP में, यहां तक कि अब मैं एक चीज और बता रहा हूँ, जो शायद नहीं सुनाई आएगी, मान लो कि लड़का स्टेट की PCS परिक्षा से चैनित है, और लड़की UPSC से चैनित है, और दोनों के कैडर अलग-अलग है, एक गुजरात कैडर है और एक वेस्ट बेंगॉल है, तो भी शादी के बाद दोनों से पुनः पूछा जाए कि गुजरात ये तक चीजे होती है, अब समझो इस्टेट सर्विस, अब आप ये सोचोगे, कि सर वो तो इस्टेट से निकला, भई भले इस्टेट से निकला, वही पद उसे गुजरात में उपलब्ध कराया जाएगा, तो ये पॉइंट भी होता है, पर अभी तुमारे ल मात्र के लिए कि विवा हो गया, ट्रांस्वर हो गया, छे महीने बाद ता लाग, और इसमें कुछ थोड़ी कर सकते है, क्योंकि विवा कोई ग्यारेंटी वाली बात्चित तो नहीं है, क्योंकि कोई समाज थोड़ी के साथ जन्मों का बंधन है, भई ये तो कानून के तहत लोग तलाश कर रहें, तो आप समझ सकते हैं कि चीजे इतनी खतरनाक लेवल तक भी जा सकती है, हाँ, अपना हो मिस्टेट क्यों नहीं मिलेगा, पहली रैंक वाला वेत्ती उससे पूछा जाता है, कि आपने जो भरी है वरियता, उसमें मानलो चार राज्य है, तो आप से पूछा जाएगा कि आप कोन से राज्य में जग सीट खाली हो, सब हो, तो क्यों नहीं मिलेगा, अब मानलो बारवी रैंक आ गई, और मध्यप्रदेश में दो सीटे खाली थी, आपका होम स्टेट MP है, तो 12 रैंक से पहले तो 8-9 लोग हैं न, 11 लोग हैं, दोनों ने अगर MP ले लिया है किसी ने, तो खतम हो गई सीटे, हर राज्य में भी तो IS के एक निशित सीटे होती है, सब मिलता है, और अगर ना मिले तो एक आखरी तरीका और, नहीं नहीं, उसके बाद भी बता रहा हो, इसे कहते हैं, जिसको कहते हैं, डिपार्टमेंटल ट्रांसपर होता ह हैं, डेपूटेशन, तो थोड़ा परिचवरी चे अच्छा रहे नेताओं के साथ, तो डेपूटेशन के तहत आप अपने राज्य में चले जाते हैं, तीन से लेकर पांच साल बाकी रिलेशन अच्छे हो जाए, तो कई बार बुढ़ापा वही आता है, मतलब कोई अंतिम रूप में ट्रांसफर नहीं होते हैं, किसी उच्छ जाती के महिला या पूरुष द्वारा पिछडी जाती के महिला या पूरुष से शादी करने पर उच्छ जाती के पूरुष या महिला को आरक्षन का लाभ नहीं मिलेगा, और नहीं पिछडे वर्ग की महिला पूरुष आरक्षन से वन्चित होंगे, विभा के कारण रिजर्वेशन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, ट्रांजेंडर राइट प्रोटेक्शन काउंसिल बनाम भारत संग 2016, आर्टिकल 14, 15 और 16 में उल्लेखित शब्द लिंग का तात्पर्य है, केवल पुरुशिया महिला से नहीं, इसमें ट्रांजेंडर भी सम्मिलित है, लिंग के दाइरे को केवल जैविक लिंग के आधार पर न परखा जाएं, बलकि इसके अंतरगत वे लोग भी आते हैं, जो सोयम को ना तो पुरुश और ना ही महिला मानते हैं, अत्वा वे प्राकृतिक रूप से भी वह ऐसे नहीं हैं, ये पॉइंड 2016 में सुप्रिम कोट आप ने क्लियर किया और इसलिए अब जबी सभी सरकारी form में तीन चीजे भरी जाती है, male, female, other या transgender वर्डाता हैं, देखो ट्रांस जेंडर, शब्द में क्लियर है, ट्रांस जेंडर, ट्रांस मतलब परिवर्तन, जेंडर मतलब लिंग, जिनोंने लिंग परिवर्तन किया है, आज की दुनिया में एक व्यक्ति जो जिसका जन्म पुरुष के रूप में हुआ था, वो अपने आपको पुर्ण रूप स को रिमू करके नए और गन लगाये जाते हैं वो एक सामान निसी प्रक्रिया है तो यह थोड़े महगे ओपरेशन होते लेकिन आजकल यह होने लग गए हैं और इस कारण से ट्रांजेंडर को यह अधिकार दिये गए हैं कि वो चाहे तो अब अपने आपको पूरुष या महिल गोशित करें या फिर उन्हें लगता है कि नहीं उनकी अपने एक अलग पहचान हो तो वो अपने आपको ट्रांजेंडर के रूप में शामिल कर सकते हैं देखो ट्रांजेंडर और थर्ड जेंडर अलग है थर्ड जेंडर का मतलब ऐसे लोग जो यातो पूरुष या महिला हैं लेकिन उनमें लेंगिक शम्ताओं का अभाव हैं उनके लेंगिक अंग विक्सित नहीं हुए हैं जैसे जिने हम सामान्य रूप में कई बार हिजड़ा हमारे समाज में कह देते हैं और रियल में बहुत बुरी बात ये हैं कि हमने उन्हें अपने मूल अधिकारों से क्य वन्चित रखा केवल एक लेंगिक अक्षमता के कारण उनके मानवी अधिकार नहीं होने चाहिए उनके लिए बहुत बड़ी दुईधा हो जाती हैं आप अगर उनकी विचारों या उनकी बातों को सुनेंगे तो आपको पता चला कि सच में वो कितनी संकट का सामना करते है इमेजिन करो कि उन्हें बात्रूम में जाना है अगर वो महिला बात्रूम में जाती है तो महिला उनके उपर चिला देती कि आप यहां क्या कर रहे हो और यदि वो पुरुष बात्रूम में चले जाए तो पुरुष वाले उनकी मजा लेने लग जाते हैं ऐसी इस्तती में तो उनके लिए एक चैलेंज हो गया, साधारन सा केवल बात्रूम जैसी प्रक्रिया के लिए उन्हें कितना संकट जेलना पड़ रहा है, तो इसलिए देश में बहुत ज़रूरी है कि लोग अभी तक इन लोगों के मूल अधिकारों को नहीं दे रहे थे, लेकिन अब धीमे धीमे अवेरनेस के माध्यम से लोगों को बताया जा रहा है कि भी उनका दोश क्या है, उन्होंने स्वयम क्या गलत किया है, हम इतना तो किसी हत्यारे को भी तकलीप नहीं देते, जितना कि उन बिना अपरात के लोगों को दंडित कर रहे हैं, तो धीमे धीमे बदलाव आ रहे हैं और समाज में अब उनको स्विकार करने की चीजे शुरू हुई हैं। अपनाएंगे नहीं, किसी व्यक्ती के साथ चुवा चूत का व्योहार नहीं और इस प्रकार का व्योहार कानून के अनुसार दंडनिय होगा। उसमें संशोधन, नाम ही बदला गया उसका, अब उसका नाम क्या रख दिया गया। नागरीक अधिकार सरक्षन अधिनियम 1955, सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट मध्य प्रदेश में इस पर सवाल अलग से पूछे जाते हैं। फिर है आर्टिकल 18, समता का आखरी अधिकार की किसी भी प्रकार की टाइटल, आप धारन, जैसे राजा धिराज, महाराज, नवाबों के नवाब, ऐसी चीजे स्विकार नहीं होगी। पर आजकल कुछ लोग ऐसे टाइटल अपना रहे हैं, जैसे कि भारत रत्न, तो ये टाइटल नहीं है, एक तरीके का क्या है, सम्मा, लेकिन केवल एक जग अपवाध है, ऐसे टाइटल लिये जा सकते हैं, सेना के द्वारा, वो ब्रिगेडियर वर्ड यूज कर सकते हैं, जो शिक्षा संबंधी है, जैसे डॉक्टरेट की उपाधी होती है, वो भी चल जाएंगे, लेकिन ऐसे कोई अधिकार्नी जो विभेत पैदा करे, उपाधियों का अंत, राज्य द्वारा, सेना या विधी संबंधी संमान के अलावा, कोई भी उपाधी प्रदान नहीं, भ जैसे मान लिजे कि बृटेन में सर की उपाधी होती है, या फिर कई प्रकार की उपाधिया आज भी विश्व में अलगलग दी जाती है, तो ये तभी होगी जब राश्टपती क्या कह दे, ठीक ही अनुमतिया आपको हम देते हैं, तो ये चौदा से लेकर अठरा, बताते लिंग, जन्मस्थान, निवास के आधार पर मूल स्थान, मूल वंश लिख दीजे, आधार पर विभेद नहीं, तोला, नोक्रियों में इस आधार पर विभेद नहीं, सत्रा, अन्टचेबलिटी और अठरा, उपाधियों का अन्द, तो मुझे लगता है सत्रा, अठरा और चौदा आसान हैं, थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन की बात रहेगी, यहां पर राज्य विरोध मतलब विभेद नहीं करेगा, और यहां पर राज्य नोक्रियों में विभेद नहीं करेगा, लेकिन वहां रिजर्वेशन के भी क्लॉज्स जोड़े गए हैं, अब आते हैं, स्वतंत्रता में सबसे पहला हैं, 19, फिर 20, 21 और 22, 19 बहुत ही महतुपुर्ण हैं, क्योंकि 19 में अभी व्यक्ती की स्वतंत्रता का सबसे महतुपुर्ण प्राउधान, विचार एवं अभी व्यक्ती की स्वतंत्रता, शांती पुर्वक, बिना हतियार के एकत्रित होने और सभा करने की स्वतंत्रता, संगम, संग या सहकारी सोसाइटी बनाने का स्वतंत्रता कब जोड़ा गया ये हैं, 1997 वा Constitutional Amendment 2011 में, देश के किसी भी शेत्र में आवा गमन की स्वतंत्रता, देश के किसी भी शेत्र में निवास करने की स्वतंत्रता, कोई भी व्यापार और जीवी का चलाने की स्वतंत्रता, अब जैसे देश में कही पर भी निवास करने की स्वतंत्रता, पर इसका मतलब यह नहीं है कि कल तुम बायोस पे रिजव चले जाओ और कहो कि अब मैं कोड जोन में स्टाइगर के साथ रहूगा तो यहां हम तुम्हें खीच कर वापिस लाएंगे कि यह तुम्हें अधिकार नहीं है जहां सरकार ने प्रतीबन लगाए वहां पर तो प्रत प्रतीबन रहेंगे जैसे इसमें यह अधिकार भी है कि आप अपनी मर्जी से कोई भी व्यावसाय चुन सकते हैं आपने सुना अच्छा कल से आपने डॉक्टर का दवा खाना अपने घर में खोल दिया और लिग दिया अपना नाम डॉक्टर अजय प्रसाद और आप सोचन जनाने का भी अधिकार किसमें है आर्टीकल 19 में और जो दूसरा है विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्र था आर्टीकल 19 में संपत्ती के अर्जन या निप्तान के बारे में कोई उलेख नहीं है केवल आज इविका अर्जन के लिए कार्य करने की स्वतंत्र था कि आज इविका के लिए आप कोई काम धंदा कर सकते हो इसकी तुमें फ्रीडम रहेगे पर आर्टीकल 19 आत्यांतिक नहीं है आत्यांतिक मतलब उस पर प्रतीबन है भारत की संप्रभूता और अखंडता के लिए आपके बोलने पर प्रतीबन लगाया जा सकता है राज्य की सुरक् खत्रे में है तो आपके बोलने पर प्रतीबन आपके एक जुट होने पर प्रतीबन लगाया जा सकता है विदेशी राज्यों के साथ मैत्री पुर्ण संबन आप ऐसे वीडियो बनाते हैं जिससे की दो देशों के भी जगड़े हो सकते हैं तो आपके पूरे वीडियो पर अभी प्रतीबन लगाया जा सकता है, सार्वजनिक व्यवस्ता के लिए भी नैतिक्ता के आधार पर नियायले क्यों मानना मतलब नियायले का आप बहुत भला बुरा कुछ बोल रहे हैं, तो आपकी अभिवेक्ती पर प्रतीबन लगाया जा सकता है, और किसी को अफराद के ल आप पर प्रतीबन आर्टीकल 19 के तहत लगाये जा सकते हैं, दिल्ली शाहिन बाग मामला 2020, विरोध प्रदर्शन करने के लिए सार्वजनिक इस्थान या सार्वजनिक जगह पर कबजा, भई आपको हमने अधिकार दिया हैं, आप विरोध कर सकते हैं, लेकिन विरोध करने के लिए जो जगह हैं, वो आपकी माली काना हक्की नहीं है, जैसे सडक पर बैठ गएं और आपने का कि अभी सडक से तब तक नहीं जाएंगे, जब तक मेरी बात सुनी नहीं जाएगे, तो आपको गिरफतार भी किया जा सकता है, हरताल और बंद, याद रखेंगे, हरताल क अधिकार है, बंद का अधिकार नहीं है, हरताल पॉजिटिव हैं, आप विरोध वेक्त कर रहे हैं, बंद निगेटिव हैं, आप जबड जस्ती लोगों को काम करने से रोक रहे हैं, केरल उच्चने आले भरत कुमार के मामले में, हरताल करने का अधिकार, आर्टिकल 19 के अं व्यक्ति के विवेक पर नेपर करता हैं कि वो राज्या सरकार के प्रति विरोत प्रदर्शित करते हुए किसी कार्य को नहीं करने की प्रकट करता हैं। निम्नलिकित में क्या क्या शामिल है। व्यक्ति का अरजन और निपतान करना। CDS 2021 भारत का सविधान स्वतंत्र और अभिवेक्टी स्वतंत्र की गैरेंटी देता हैं। यह स्वतंत्रता राज्य दौरा आरोपित कतीपयूक्ती यूक्त निर्भंदों के अधीन है। यह निर्भंदन किस्से संबंदित है। मानहानी स्ष्टाचार और नैतिक्ता किसी अपरात के लिए उकसाना हिंदी में अंग्रेजी में इंसाइटमेंट। आंसर क्या आएगा। भई आप किसी का अपमान तोड़ी कर सकते हैं। अगर अपमान होगा तो आप पर मानहानी का केस किया जा सकता है। वैसे भी अभी मानहानी के मामले बढ़ने वाले हैं। अब आते हैं आर्टिकल 20, आर्टिकल 20 का संबन्ध हैं स्वतंत्रता के अधिकार में दूसरे अधिकार से। लेकिन या ऐसा अधिकार जो आपात काल में भी खत्म वास्तवीक अधिकार हैं। तो यही है जो किसी भी परिस्तिती में सीमित नहीं होता, विशेश रूप में इसको सीमित करने के लिए शायद सुप्रीम कोट कुछ कदम उठा सकती है, एक अफराद के लिए केवल एक बार सजा दोहरे संकट या दोहरे अभियोजन से सुरक्षा, अब इसका मतलब समझना, इसका मतलब कुछ लोग गलत सोच लेते हैं, इसका मतलब सोचते की एक चोरी की सजा भी वही और दस चोरी की सजा भी नहीं है, यह गलत है, भई हो सकता है एक चोरी की देड़ महिने की सजा, दूसरे चोरी की छे महिने की तीसरे चोरी की छे साल की सजा मिल सकती भली चोरी क यही मामले हो, जैसे राम रहीम के मामले में, दो बार बलातकार की तहत दंड दिया जा रहा है, तो ये दो बार इसलिए क्योंकि अलग-लग व्यक्ति है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, यहां इसका केवल इतना आर्थ है, कि किसी एक अपराध के लिए आपको दंडित किया गया, सजा आप काट कर आ गए, अब कोई व्यक्ति आपको ये नहीं कह सकता, कि महोदय इस सदंड को और कठोर करें, और अब इसको पुनह दंडित करें, तो ये संभव नहीं है, एक दंड के लिए सजा, एक ही बार, पर अगर आपने वही दोराया, तो हो सकता है, आपको अलग से फिर से सजा भी मिल सके, ऐसे कई अपरादी हमारे देश में, जिनको पाँच पाँच आजीवन कारावास मिले हैं, ये रियल फैक्ट बता रहा हूँ, पाँच पाँच आजीवन मतलब, मानलो पहले में, दो साल पहले छोड़ा जा रहा है, लेकिन ततकाल का अभी दूसरा शुरू हो गया, फिर तीसरा, तो आजीवन कारावास पाँच पाँच बार इसलिए, क्योंकि उन्होंने ऐसे पाँच पाँच पार जगन्य अपराद किये होंगे, तो ऐसा मत सोचेगा कि इसका मतलब ये नहीं होता है, जिदे लोग वाट सबीनो चटेवले बोल देते कि एक मडर करो या सव, सजाए कई नहीं है, हो सकता है कि आपको तीन बार फासी पर लटकाने की सदा दी जाए, अगर मान लेते जीवित बच जाता है, अपराद करने के समय जो कानून है, इसी के तहत, मतलब मान लीजे कि मामला 2004 का है, इसी बच्चे के शोशन का, और आप 2004 के अपराद के मामले में, आप पॉक्सो कानून के तर पर मामला उस समय का था, दर्ज किया गया, अब अगर दर्ज होगा तो, आज के कानून के तहत कारवाई की जा सकती है, किसी भी व्यक्ती को स्वयम के विरुद्ध न्यायले में गवाई देने के लिए, मतलब जैसे पुलिस पीट रही हैं, और फिर वो मान लेता है कि ठीक है, वो सकता है वहाँ मान ले, पर कोट में पहुच कर कहेगा, महोदय आप देख सकते हैं मुझे कितना मारा गया होगा, तो फिर वो सारी बात रद्ध हो सकती है, इसलिए याद रखेंगे कि किसी भी व्यक्ती को अले में गवाई देने के लिए बात दें नहीं किया जाएगा, अपरात करते समय विद्यमान कानून के अनुसार सजा, ये प्रावधान केवल अपराधिक मामलों के संबन में लागू होता है, स्विल मामलों के संबन में नहीं, अर्थात स्विल मामलों में नए कानून के अ सुप्रीम कोट में एक मामला पहुच गया जिसमें लड़की का जन्म 1980 का है तो उसके वकिल ने दलील दी पुरुश वाले उसने का महोद है कानून 2005 का है तो आज वो कानून उन लोगों के लिए होगा जो 2005 के बाद लड़कियों का जनम होगा तब सुप्रीम कोट ने कहा ये किस ने कहा तुमसे सिविल मामलो में अगर उस लड़की का जन्म 1970 का हो 60 का हो यहाँ पर अब उसे संपत्ती का अधिकार मिल गया मतलब अब वो कभी भी अपनी संपत्ती मांग सकती है मैं तुम्हें ये सूचित कर रहा हूँ दादी को बता देना कि अभी हम जिन्दा है तो मामले पूरे उठाए जा सकते हैं और बहुत सारे मामले अपलाए वहां किये जा सकते हैं 2020 सीडियस का भारत के सविधान का निम्दलिकित में से कोन सा नुछेद दोहरे खत्रे से किसी व्यक्ती की रक्षा करता है फिर बता रहा हूँ इजी लग रहा है अभी लेकिन कई लोगों को तो ये शब्द ही समझ में नहीं आया होगा कि दोहरा खत्रा क्या था तो दोहरे खत्रे का अभीप्राय है एक ही अपराद के लिए दो बार दंड किसी को दिया नहीं जा सकता मूल अधिकार के संदर में कुछ लेटीन शब्द है और मैंने ऐसा फील किया है कि इस बार ये आने चाहिए ओडी आल्टेरम पार्टेम दूसरे पक्ष को भी तुना जाए निश्पक्ष सुनवाई नौन बिस इन आईडेम दोश सिद्ध व्यक्ती को पुन उसी मामले के लिए अभी योजित नहीं किया जा सकता ओत्रेप्वा एकविट एक अपरात के लिए एक ही बार सजा ओत्रेप्वा कन्विक्ट एक ही अपरात के लिए अलग-अलग अदालतों में मुकदमा नहीं यह मामला क्या हो गया था कोई एक व्यक्ती थे जिन्नोंने जब मानलों को ऐसा बयान दिया जैसे लोगों को लगा कि मेरी भावनाएं आहत हो गई तो मध्यप्रदेश में भी FIR हो गई तमिल नाडू में भी FIR हो गई पतना में भी FIR हो गई तो हमने का भई मामला एक व्यक्ती एक तो आप इतने केस कैसे लड़ेगा तो कोई एक जगह पूरे मामले लाए जाने चाहिए ऐसा नियम भी लगाया जाता है तो उसका नाम है ओत्रेफवा कन्विक्ट सारी बाते समझ में आ रही हैं उस समय भी यही बात्चिती की कई सारी जो मामले हैं आप एक अही जगह सारे मामले ट्रांस्पर करेंगे जैसे मैं बता देता हूँ आप जब हमारे संस्तान यान एकेडमी में एडमिशन लेंगे तो वहां लिखा आता है कि दिल्ली जुरी डिक्षन मतलब आप रहते कही भी हो मामले तो यसी नयायालय में सुल्टाए जाएंगे ने तो आप कहेंगे कि हम अपने राज्य में करेंगे तो उसको हमारा वकील वही खारीज कर देगा कि देखो इन्होंने साइन किया था कि दिल्ली आने को तयार हैं ताकि दिल्ली में मामले को लड़ा जा सकता है तो फिर से ओडी आल्टेरम पार्टेम दूसरे पक्ष को भी सुनिये नौन बिस इन आइडेम दोस्चिद्ध वेक्ति को पुनव उस माम वलतों में मुकदमा नहीं यह आया हैं लेकिन सीडियस जैसी परिक्षा में निम्नलिकित में से कोन सा एक पद कोई भी व्यक्ति बिना सुनवाई के दंडनिय घोशित नहीं किया जा सकता मतलब दूसरे पक्ष को भी सुनना पड़ेगा तो एकविट का मतलब होता है एक ही बात नौन बिस इन आइडेम मतलब पुना अभियोजित नहीं कर सकते ओत्रेपा ओत्रेपवा कन्विक्ट एक ही अदालत में उस मामले को चला है कोई भी व्यक्ती बिना सुनवाई के दंडनिय घोशित मतलब जब तक दूसरे पक्ष की बात्चित ना सुनी जाए सजा को डिकलियर ना किया जाए आर्टीकल 21 अकेला ऐसा आर्टीकल तच में अगर वो अधिकार सारे नागरीकों को मिल गए तो बाकी किसी अधिकार की जरुवत ही आर्टीकल 21 में अपनी मर्जी के व्यक्ती से विवा करने का भी अधिकार है मैं तुमें ये सुचित क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि तुम्हे इस समयिस की सक्त जरुवत पढ़ती है तो आर्टीकल 21 किसी व्यक्ती को उसके प्रान, देखो ओरिजनल क्या है? ओरिजनल देखना अदुबूत ही है किसी व्यक्ति को उसके प्रान और दैहिक स्वतंत्रता से विधी द्वारा इस्थापित प्रक्रिया से ही वंचित किया जा सकता है, अन्य था नहीं, मतलब गाड़ी पल्टा ना लावू, मेरी बात समझ में आ रही है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ मैं, यही कहने का मतलब है, हमारे देश में सबसे खराब अपराधी होता है आतंगवादी, जिसका उधारन है कसाब, कसाब जैसे आतंगवादी को भी हमने बकायदा मामला लड़कर उसको वकील भी दिया गया, ताकि वह भी अपने मामले में अपनी बात रख सके, और उन परिस्तिती में भी पूरी तरह से न्याय करते हुए, उसे फासी की सजाद दी गई, क्योंकि हम आर्टिकल 20 से बंधे हुए हैं, कि उसके प्रान और दैहिक स्वतंत्रता से विधी द्वारा इस्थापित प्रक्रिया, भली देखो, हो सकता है कि कसाब के कारण हमारे देश के सरकार के खड़्चे हो गए, वाटसब उनिवर्सिटी कहेगी यह तो मुर्खता हैं, लेकिन हम कोई जंगल में रहने वाले लोग नहीं हैं, कि किसी को तीर और धनुष कमान से मार देंगे, हम एक सब्य और ऐसे समाज की कल्पना करते हैं, जहां पर दंडित करने के जो नियम हैं, उनका कभी उलंगन नहीं होता, और ये हम प्रमानित कब कर सकते हैं, ऐसे उधारनों में ही, ये इस पच्ट करने की कोशिश होती हैं, कि हमारा समाज इतना सब्य हैं, कि वो देश के सबसे बड़े शत्रू को भी नियाएक देने के बाद ही दंडित करता हैं, ये इसले भी जरूरी हैं, ताकि देश की सब्यता, और देश की संस्कृती, दुनिया के सामने उधारन कर सके हम इतने ज्यादा कमजोर लोग नहीं हैं कि एक व्यक्ति से धर जाए हम उतने मजबूत और सक्षम हैं कि उसके साथ भी न्याय की प्रक्रिया का पूरा पालन करें उसे ये बता दे कि तुम जिस देश में हो भली वहां तुमें ऐसा अधिकार नहीं मिलता लेकिन हम पूरता नहीं हैं कि हम बिना निर्नय के तुम्हें मार डाले हम बकायदा न्यायाले के सामने इन बातों को सत्यापित करेंगे कि तुम थे और फिर तुमें हम दंडित करेंगे तो कई बार ये मामले ऐसे आ जाते जा लोग ये सोचते हैं कि सरकार क्या कर रही है लेकिन प्रक्रिया के बगेर किसी की जिंदगी खत्म नहीं की जा सकती। विधी द्वारा इस्थापित प्रक्रिया और विधी की उचित प्रक्रिया हमारे देश में वैसे तो विधी द्वारा इस्थापित प्रक्रिया है। सविधान में इसका वर्नन आर्टिकल 21 में है, विधी द्वारा इस्थापित, समझना, विधी द्वारा इस्थापित का मतलब क्या है, जैसे मान लीजे, एक सोसाइटी है, एक सोसाइटी में लिखा गया है, कि यदि कोई सोसाइटी में कचरा डालेगा, तो उस पर 100 रुपय क पैनल्टी लगेगी ठीक है फिर लिखा हुआ है कि यदि कोई सोसाइटी में गंदगी फैलाएगा तो पांसो रुपए की पैनल्टी लगेगी यदि कोई सोसाइटी में स्पीड से बाईक चलाएगा तो उस पर हजार रुपए की पैनल्टी लगेगी ये विधी द्वारा लि कर कागच उड़ाते हुए जा रहा है और तीसरा व्यक्ति केवल लोगों को चिडाने के लिए लोगों के सामने अपनी हवाबाजी दिखाने के लिए कागच उड़ा रहा है तो तीनों अपराद अब एक तो नहीं है एक तो गलती से हुआ है लेकिन ये दो लोगों को दंडित करना जरूरी है विधी द्वारा इस्थाफित प्रक्रिया कहती कि पढ़ो नियम क्या था 100 रुपय की पेनल्टी तीनों को लगा दो पर विधी की उचित प्रक्रिया कहती है कि नहीं उचित के तहत जो वेक्ति ज्यादा हवाबाजी कर रहा है उससे 5 लाक लो जिससे गलती से ह हो गया होगा उसको माप कर दो उचित प्रक्रिया वास्तविक रूप में कानून के दाइरे से भी बढ़कर होती है क्या हमारे देश में यह है हाँ अब हो रही है हमारे देश में सबसे बड़ा चीज है इसके लिए मूल धाचा मूल धाचा देखो इसका प्रमान मैं दे रहा हो बेसिक इस्ट्रक्चर मुझे बताओ हमारे सविधान में लिखा हुआ है कि किसी भी सुप्रीम कोट में अगर नयाधिश की न्यूकती करनी है तो वह राष्टपती को सुनना होगा मतलब हमारे कोलेजेम पद्धिती के तहर पर संसत सविधान में संशोधन कर सकती है कि नहीं कर सकती है संसत ने संशोधन के आर्टी कर सविधान संशोधन 99 और लिख दिया कि कोलेजेम नहीं अब न्याइक नियूकती आयोग रहेगा पर अब हमारे देश के तुप्रिम कोट ने क्या कहा कि यह मूल ढाचे के आधार पर गलत है वैसे तो देखा जाए संसद ने जो संचोधन कर दिया वो नया सविधान बन गया लेकिन उसे गलत साबित किया केवल किस आधार पर एक और उधारन लेते है दल बदल कानून के निर्नय अध्यक्ष लेले वो अंतिम होता है पर सुप्रिम कोट ने का वो अंतिम नहीं हो सकता क्योंकि न्याईत पुन्रावलोकन तो मेरा मूल ढाचे का हिस्सा है इसलिए वहां भी क्या रहेगा उचित प्रक्रिया हमारे देश में सविधान में तो विधी की स्थापित प्रक्रिया का वड़नन है लेकिन न्याय प्रालिका ने अब इसको उचित प्रक्रिया में बदल दिया है उचित प्रक्रिया अमेरिका का कंसेप्ट है उचित प्रक्रिया का मतलब होता है कि परिस्तिती को ध्यान में रखते हुए दंडित करना जैसे एक मूवीज में आता ह हैं कि एक हीरो हैं जिसने गाड़ी कैसे भी चलाई और एक्सिडेंट किया तो उस हीरो को सजा दी गई कि जाओ तुम रधाश्रम में और छे महिने उन बुजुर्गों की सेवा करो तो क्या ये विधी की स्थापित प्रक्रिया हैं विधी में ऐसा कही लिखा हुआ नहीं है त तो ये क्या था उचित प्रक्रिया तो कई बार जैसे हमारे देश में विवाद होते हैं कि हम लोग ऐसे दंड में ऐसी सजा क्यूं नहीं दे सकते क्यूंकि हमारे देश में सविधान में मुख्यरूप से विधी की स्थापित प्रक्रिया हैं जबकि ऐसी प्रक्रिया के अनुकूल अन्य कानून द्वारा लिखित रूप से स्थापित व्यवस्ता से हैं। देखेंगे। ये भारत में केवल किसली अब इस्तापित हो पा रहा हैं। परमान लेते हमारे देश में कोई ऐसा कुरूर शाशक आ गया जिसने का कि चौराहे पर लटका कर पत्थरों से मारा जाए। तो हम सुप्रीम कोट क्या कह सकता हैं। आगू भी किया जाना चाहिए। न्यायाधिश कह रहे हैं। सरकार से महोदय उसकी जान तुम बचा नहीं पाए। तो फिर तुम दोशी हो। लेकिन वो बचकर कैसे आ गया। तुम उसको पकड़ो और जेल में डालो। क्योंकि वह तुम्हें अपने अधिकार जो उसके थे उसको सुरक्षित करने का मौका नहीं दे रहा है। मतलब थोड़ा सा ये मामला सच में वापित जाना चाहिए। और इस पर निर्दने लिया जाना चाहिए। मुझे बताओ। जो वेक्ति आत्मत्या कर रहा है। उसके उपर साइकोलोजिकल टेस्ट होने चाहिए। उसे डॉक्तरी सहेता मिले। उसे पूछा जाए कि तुम्हें तनाव क्यू है। और उसे पूछा जाए कि इतना बढ़ा कदम तुमने क्यू उठाया। कि उसको जेल में बन कर दिया जाए। पर हमारे देश में ये कानून अधभूत है। और इसे कई बार हास्य का विशय बना दिया जाता है। दुनिया का अकेला देश है। जहां आत्मत्या करके बचने वाले को जेल जाना पड़ता है। मतलब अप्रत्यक शुरूप से इसका मिनिंग क्या ये तो बात ऐसी हो गई। पिताजी ने क्या कह दिया। कि बेटा अगर इस नहीं बने तो तुम्हारा चेहरा मत इकाना मुझे। तो ये तो खतरनाक है ना भी। हम कहेंगे कि क्या हमारा पालन पोशन केवल इसी पद के लिए किया गया था। तो बता देते बच्पन से हाथ पर थपा लगा के तुम्हें आयस बनना है। ताकि उसे बच्पन से ट्रेनिंग देते रहते। कि अगर आयस नहीं बने तो फिर तुम्हें परिवार में आने का हक नहीं होगा। तो ये गलत चीजे हैं। ऐसी चीजों पर सच में निर्नय लेने की जुरुवत है। दूसरा ज्यान कोरब नाम पंजाब राज्य में आर्टिकल 21 मानविय गरिमा के साथ जीवन यापन करने का अधिकार। अब देखो यहां से उस कानून का या उस सविधान के आर्टिकल की बाते बदलने लगी। ओरीजनल ही लिखा हुआ क्या है। विधी की इस्थापित प्रक्रिया से ही उसे अपनी दैहिक या प्रान से वंचित किया जा सकता है। लेकिन अब 1996 में सुप्रीम कोट ने कहा। भई जीवन भी कैसा होना चाहिए। गरिमा मैं अब गरिमा मैं जीवन की तो कई क्राइटेरिया है। भई एक व्यक्ति से मैं पूछा कि तुम्हारे अनुसार गरिमा मैं जीवन क्या है। तो बोले जब तक मुझे अंबानी के घर में ना बिठाया जाए। मैं गरिमा मैं जीवन नहीं मानता। तो ये तो बहुत बड़ा चेलेंज हो जाएगा। तो गरिमा मैं जीवन का दाइरा व्यक्ति के अनुसार बदल सकता है। अरुना शानबाग बनाम भारत संग ये मुद्दा बहुत ही तीवर मुद्दा था। आर्टीकल 21 के अंतरगत इच्छा मृत्यू का अधिकार शामिल नहीं है। अभी फिर से बहस इसपर हुई थी। हाँ, लेकिन जैसे स्वीजर लेंड लेकर आया है मशीन। ऐसी मशीन है स्वीजर लेंड की। जिसमें बिना दर्द के मुरुत्ति होती है। युथेंशिया के लिए स्वीजर लेंड में अनुमती है। हमारे देश में अभी भी तो प्रिम कोट ने इसे मना करके रखा है निश्क्रिय युथेंशिया हमारे यहां पर है पेसिव जिसको हम कहते हैं निश्क्रिय जिसे कहते हैं मतलब मान लीजे कोई सपोर्ट सिस्टम पर है और सपोर्ट सिस्टम हटाने की जरुवत आ गई है तो उस प्रकार की चीजों में डॉक्टर, उसकी देखरेक, कई सारी चीजे, लेकिन नॉर्मली पूछा जा है, तो हमारे देश में अभी भी युथेन शिया की अनुमती, फिर एक परंपरा है, जैन धर्म की, संथाल परंपरा, तो क्या ये प्रथा, याद करिए आर्टिकल 13, कोई प्रथा अगर मूल अधिकारों का उलंगन करती हो, तो वो प्रथा भी बंद हो सकती है, तो क्या ये प्रथा भारतिय कानून का आर्टिकल 21 का उलंगन करती है, इसलिए आप सारा त्याग कर सकते, लेकिन प्रान का त्याग नहीं कर सकते, कई जगह पर अपने अनुसार चोरी चिपे हो तो बात अलग है, तो शानबाग बनाम भारत संग के मामले में युथेन शिया की बात है, गोपालन बनाम मदरास राज्य 1950, आर्टिकल 21 विधाईका और कार्यपाली का दोनों के विरुद्ध सरक्षन देता है, भई आर्टिकल 21 ही नहीं, वैसे तो पूरे मूल अधिकारी हमें बचाता है, किन से? ना केवल विधाईका से बलकि कार्यपाली का से भी, राष्टिय मा अधिकार आयोग बनाम अरुनाचल प्रदेश, आर्टिकल 21 नागरीक और गेर नागरीक, मलिक सिंग बनाम पंजाब राज्य, आर्टिकल 21 में निजता का भी, पीपल्स यूनियन फॉर सिविल लिबर्टीज बनाम भारत संग, कोन टेप करना निजता के अधिकार के खिलाप सत्वन्त सिंग बनाम असिस्टेंट पास्पोर्ड ओफिसर नई दिल्ली, ये भी बहुत अच्छा अधिकार है, विदेश में भ्रमन करने का अधिकार आर्टिकल 21 के तहत है, मतलब विजय माल्या कह सकते कि मैंने तो आर्टिकल 21 का पालन किया है, और मैं विदेश भ्रमन कर ने गया था, नीरव मोधी भी ऐसा कह सकते है, प्रेंसिस कोरेली बनाम भारत संग 1981, मानिविय गरिमा के साथ जीने का अधिकार, अब वापिस आ गए हम, गरिमा मैं जीवन, मोहिनी जेन बनाम करनाटक राज्य, प्राथमिक शिक्षा पाने का अधिकार, देखो उस समय तो ये 21 में था, लेकिन अब ये 21, ए में बकाइदा वड़नित किया गया है, स्पी महता बनाम भारत संग, स्वच्छ पर्यावरन का अधिकार, सुभाश कुमार बनाम बिहार राज्य, प्रदूशन मुक्त जल और वायू के उपभो का अधिकार, देखते चलिए क्या क्या आग गेरनागरिक दोनों को हैं, निजता आ गई, फोन टेपन करना, विदेशी भ्रमन का अधिकार, मानिविय गरीमा, प्राथमिक शिक्षा, स्वच्छ पर्यावरन, प्रदूशन मुक्त जल और वायू के उपभो का अधिकार, विशाका बनाम राजस्थान राज्य, कार्य तुरक्षा से संबंदित निर्देश, नाज फाउंडेशन बनाम दिल्ली राष्टी राजधानी शेत्र दोजार नौ, दो वयसकों के बीच, समलेंगिक संबंदों को सवेधानिक मान्यता, धारा 377, धारा 377 आर्टीकल 14, 15, 21 के विरुद्ध मानते हुए, इसके एक भाग क खारिच किया गया और समलेंगिक संबंदों को हमारे देश में अब अपराध नहीं माना जाता है, श्रया सिंगल बनाम भारत संग 2015, आईटीक की धारा 66A, उस समय एक मामला हुआ था महाराष्ट में, कि उस लड़की ने सोशल साइट पर बाला साब ठाकरे के खिलाब कुछ बोल दिया था, तो उस पर केस हो गया था और उसे गिरपतार किया गया, तब सुप्रीम कोट ने कहा कि सोशल मीडिया पर विचार और अभिवेक्ती की स्वतंतरता 19 में, विचार और अभिवेक्ती की स्वतंतरता के, मतलब समान है, उसके अंतरगत है, तो आप उनको गिरप कर रहे तो उसका उलंगन है क्योंकि धारा 66A असीमित स्वतंत्रता प्रदान करती है मतलब यहां पर कहा गया है कि भी IT Act की धारा 66A शायरा बानो बनाम भारत संग 2017 यह भी हाल फिलाल का मामला है तीन तलाक गैर कानूनी है लेकिन वो 21 के तहत नहीं बताया गया बलकि उसको 14 औ 15 के तहट डिक्लियर किया गया कि विभेद हम धर्म के आधार पर भी नहीं कड सकते हैं 2021 भारत के सविदान के किस अनुचेत के अंतरगत निजता का अधिकार है यह तो बहुत सिंपल सवाल है 2022 सीडियस भारत यह मुद्दा की क्या भारतिय दंड सहिता की धारा 377 भारत के सविदान के आर्टीकल 21, 14, 15 का उलंगन करती है निम्नलिकित में से किस एक वाद में निर्नित किया गया था मुझे लगता है हमारी टीम ने वो वर्णन किया है मामलू का तो नाज फाउंडेशन में यह था शायरा बनो बनाम भारत संग था ट्रिपल तलाग के लिए वो ट्रिपल तलाग को बताने के लिए फिर श्रेया सिंगल बनाम 66 ए और विशाका बनाम राजस्थान राज्य राजकार्य स्थल पर महिलाओ का योन शोशन नहीं तो वो एक्चुली हमारी टीम ने इसको समझाने के लिए डाला है आर्टिकल 21 के अंतरगत और भी अधिकार है देखते चलो क्या क्या है अपनी पसंद के पुरुश या महिला के साथ परसपर सहमती से विवा का अधिकार त्वरित विचारन मतलब मेरी अर्जी जल से जल सुनी जाए मतलब न्यायले में मेरे मामले को जल से जल लिया जाए कामकाजी महिलाओ का योन शोशन से सरक्षन का अधिकार लावारी सम्रतकों का शिष्टता और शालिनता से दहा संसकार अगर कोई लावालिस डेड बॉडी पर भी किसी प्रकार से हमला करता है तो वह अभी एक जगन्य अपराध ही माना गया है भिकारियों के पुनरवास का अधिकार धुम्रपान से सरक्षन का अधिकार विध्यार्तियों का रेगिंग से सरक्षन का अधिकार स्तोंदर्य प्रत्योगिता में नारी गरिमा को बनाएं रखने का अधिकार बिजली का अधिकार हतकडी बेडियो एकांतवास से सरक्षन का अधिकार लेकिन एकांतवास कोरोना में तो किया गया तो वो विशेश परिस्तिती में रहेगा और यह बहुत बड़ा अधिकार तुम्हें आज पता चला है अब माता जी ने कभी समय से पहले उठा दिया तो आप यह कह सकते हैं कि आप नहीं जानते कि आपने कितना बड़ा उलंगन कर दिया है इसके लिए मैं सीधे सुप्रीम कोट जा सकता हूँ तुम पहुचो ना पहुचो तुमारी स्थदी दैनिय जरूरोने वाली है तो इतने सारे अधिकार आर्टिकल 21 में है तो देखो इसमें इतने याद नहीं रखें बस इतना याद रखें कि 19 में कोन सा है बाकी जितने सब हैं वो केवल 21 में है तो आप सभी न याद रखें बलकि 21 को छोड़ दो और बाकी याद कर लो फिर जो बच गया वो 21 में ही होगा ऐसा याद रखेंगे हम लो राइट टू शेल्टर जहां एक जैसे थन के समय में इनको बातचित आती हैं गरीमा में जीवन का हिस्सा है क्योंकि आपको रक्षा करने का दाईत्व सुरक्षा का दाईत्व सरकार ने दिया है राज 6 से 14 वर्ष के आयू के समस्त बालकों को समस्त बच्चों को ऐसे ढंग से जैसे की राज विधी द्वारा अउधारित करे निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा सविधान संशोधन 86 वर्ष दो हजार दो आर्टीकल 21 ए इसी को हम कहते हैं आर टी ए राइट टू एजूकेशन परूम्र पर गौर करेंगे 6 से इसके बाद राज्य की कोई गैरंटी और इसके पहले भी राज्य की कोई गैरंटी नहीं है 86 वा सविधान संशुधन 2002 के माध्यम से किस एक को मूल कर्तव्य के रूप में सम्मिलित किया गया अब देखो मूल कर्तव्य के रूप में सम्मिलित क्यों करना पड़ा होगा क्योंकि जिसको मूल अधिकार मिला वो 6-14 वर्ष का एक बच्चा है उसको खुद नहीं पता है कि उसको ये मूल अधिकार मिला है तो उसके लिए तो कारवाई किसको करनी पड़ेगी पैरेंट्स को जो हमारे जैसे वयसको लोग है उनको तो वयसको को ये दाइत्व दिया गया है पैरेंट्स को कि 6-14 वर्ष की आयू के बीच अपने बच्चे को शिक्षा के अवसर प्रदान करे और अगर कोई इंस्टिट्यूट मना कर रहा हो तो आप उसकी कारवाई हम पर छोड़ दीजिए पर क्या यहां प्राइवेट लोगो पर भी लगेगा हाँ लेकिन उसका एक परटीकुलर दाइरा फिक्ष्ड है एक मूवी आई थी हिंदी मीडियम उस मूवी में इस कहानी का वर्दन किया गया है कि कैसे अमीर मातापिता अपने बच्चे को दिल्ली जैसी जगह पर एडमिशन दिलाने के लिए गरीब बनने का नाटक करते हैं वो भी किसलिए केवल आर्टीकल 21-A के अंतरगत इस मूवी से आपको पता चलेगा कि आर्टीकल 21-A कितना महतुपुर्ण हो गया है आर्टीकल 22 स्वतंतरता का लास्ट आर्टीकल चेहरे भयानक ना करो अभी तो दो घंटे भी नहीं हुए है थोड़ा ब्रेक देंगे जब अधिकार पूरी तरह से खत्म होंगे फिर DPSP फिर फंडामेंटल ड्यूटी आज अगर फंडामेंटल ड्यूटी खत्म नहीं हुआ तो इसका परिनाम मुझे कल फिर स्पीड पकड़नी होगी और फिर स्पीड होगी तो पॉलिटी में मजा नहीं रहेगा तो वापीस आते हैं आर्टीकल 22 ये भी बड़ा इंपोर्टेन है निरोद और गिरपतारी से सरक्षन मतलब गिरपतार कोई करने आए और आप कहरें कि भी मैं तुम्हारे साथ चलने को तयार हूँ तो कोई हतकड़ी लगाने की जरुवत नहीं है गिरपतारी के कारण जानने का अधिकार वकील से परामर्श करने का अधिकार 24 घंटे में मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का अधिकार आर्टीकल 22 का उन व्यक्तियों को भी सुरक्षा प्रदान करता है जिने नजर्बंद किया गया हो नजर्बंद कार्थ होता है अपरात करने से पहले ही हिरासत में ले लेना ताकि वह व्यक्तियों संभावित अपरात को अंजाम जब चुना होते तो कई लोगों को नजर्बंद कर दिया जाता है जो जन्रली चडचित है, फेमस है कि ये तो आएगा ही। अब मेरी बात ध्यान से समझना, एक बड़ा सवाल यहां है, आर्टीकल 21 और आर्टीकल 20 किसी भी आपातकाल में खत्म नहीं होते हैं, पर अब 21 तो बहुत बड़ा हो गया है, 21 में तो केवल दैहिक और प्रान की स्व आपातकाल में सुरक्षित रहेंगे। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, मैं भी जानता हूँ कि 221, पर मैंने आपको बताया, 21 अब कोई एक थोड़ी रहा, भंडार हैं, पूरी टोकरी भर गई अधिकारों की, तो मेरा सवाल यह है, आपातकाल में आर्टीकल 21 नहीं खतम हो तो क्या वो सारे आर्टीकल, सारे के सारे अधिकार जो न्याया लएने समय समय पर हमें दिये, वो सारे क्या खतम नहीं हों गया आपातकाल में। सुप्रिम कोट पहुचा भी नहीं है, मतलब अभी इसका पूरा प्रश्ण चिन्न, मतलब हम कह सकते कोई निर्न नहीं है, जो 21 में वास्तविक लिखा गया है, वो तो गयारेंटेड खतम नहीं होगा, लेकिन जो टोकरी भरके दिये गए हैं, उस पे क्या होगा, अभी वो स पश्ट, इसलिए अगर कोई ऐसा सवाल आ जाएं, कि आपात काल में कोन सा आर्टीकल खत्म नहीं होता और उसमें वर्णन हो, तो हो सकता है निजता खतम हो जाए, हो सकता है बाकी भी खतम हो जाए, क्योंकि अभी उन पे कोई निर्न नहीं है, लेकिन प्रान और दहिक स्व महीने से ज्यादा नजर्बन नहीं रखा जाता, यदि किसी कारण तीन महीने से अधिक समय के लिए नजर्बन करना है, तो इसके लिए एक सलहाकारी बोर्ड बनाना पड़ेगा, जिसमें हाई कोट के जज होंगे, वो निर्न नहीं लेंगे कि हाँ भाईस आदमी को तीन मही महीने से अधिक समय के लिए हिरासत में रखा जा सकता है, अन्य था नहीं, अभी हमने केवल दो अधिकार देखे, एक था समता का और दूसरा था स्वतंत्रता का, अब दो आर्टीकल हैं जो शोशन से हमारी रक्षा करता है, और सरकार को ये दाइत्व देता है कि किसी भी न पुर्व्यापार और बलात श्रम, बलात श्रम का मतलब होता है किसी से बल पुरुवक काम करवाना, जैसे घर में कई बार पिताजी कहते कि अगर पानी नहीं लाएं तो तुमारी पिटाई धुलाई कर दी जाएगी, तो ये आपको रक्षा देगा किस से हैं, बलात श्रम स तो आप ये कह सकते हैं पिताजी को, कि ये मेरे मूल अधिकार 23 का उलंगन है, वो बाद में आपका निर्दय है कि आपके साथ क्या होगा, पर इसमें अपुवा देख लो, राज्य स्तारवजनिक उद्देश के लिए अनिवार्य सेवा ले सकता, इसका सबसे जीवन तुध खारण कोरोना, कोरोना की महामारी में जितने सरकारी डॉक्टर थे, क्या वे अपनी जौब छोड़ सकते थे, नहीं, क्यूंकि ऐसी परिस्तिती में, जब राज्य को लगे कि सार्वजनिक उद्देश्यों के लिए तुमारी सेवाय अनिवार्य हैं, तब तक आप लोगों क वहां जबर जस्ती भी काम करना पड़ सकता है, आर्टिकल चोबिस, राज्य किसी फैक्टरी, खान अत्वा अन्य संकट वाली गतिविदी में, चौदा वड़्च से कम उम्र के बच्चों को काम करने पर, काम पर नहीं लगाएगा, यह प्रतिबन किसी नुकसान न पहुच कार्यों के संबंद में लागू, मतलब मान लीजे कि किसी अभीनेता काथ साथ साल का बेटा किसी मूवी में काम कर रहा है, तो वो चलेगा, कोई भी चाय की दुकान जो पिताजी की थी, वहां यदि अपना ही पुत्र काम कर रहा है, तो वो भी चलेगा, लेकिन जहां कोई अभी नुकसान होने की ज्यादा संभावना है, जैसे फैक्टरी, खान या अन्य संकट वाली गतिविधी में, वहां राज्य पर रिक्वेस्ट की गई है, आदेश दिया गया है, कि आप ऐसे कार्यों में व्यक्बच्चों के संम्मिलित होने को रोकोगे, तो छोटे साधे क काम चल सकते हैं, लेकिन ऐसे कोई खतरना काम स्विकार नहीं है, फिर हैं हमारा चौथा मूल अधिकार, धर्म से स्वतन धर्म की स्वतन तरता, हर व्यक्ति को अपने अनुरूप धर्म मानने और उसका प्रचार करने की स्वतन तरता, आर्टिकल पत्चेस, सभी व्यक्ति को धर्म को मानने, धर्म के अनुसार आच्रन करने तथा उसे प्रकट करने की स्वतंत्रता, लेकिन दो अपवाद इसमें हैं, इस पश्टी करने अपवाद नहीं, सिक्कों को कृपान धारन करने की स्वतंत्रता रहेगी, और हिंदू शब्द का मतलब सिख, जैन और बोद्ध ध धर्म भी रहेगा, आर्टिकल 26, प्रतेक समुदाय को अपनी धार्मिक गतिविद्या प्रबंधित करने की स्वतंत्रता, मतलब कोई व्यक्ति अगर कोई कथा का आयोजन करना चाता है, तो वो कर सकता है, धार्मिक कारियों के संबन में कोई चल अचल संपत्ती को खरीदना या बेचना, यदि कोई धर्म का व्यक्ति अपने मंदिर के निर्मान के लिए जमीन खरीद कर वहां मंदिर बनाना चाता है, तो वह कर सकता है, आर्टिकल 27, किसी व्यक्ति पर किसी विशेज धर्म को बढ़ावा देने के लिए, राज कोई कर एक अर्थ यह भी कि राज्य धर्म के आधार पर कभी टैक्स की वसूली नहीं कर सकता, और यही बड़ा कारण है, कि किसी भी प्रकार के धर्मिक शेत्र हैं, संगठन हैं, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगते, विशेश कर मंदिर, मस्जित और गुरुद्वारे में आने वाले पैसों में, आर्टीकल 28 धर्म का अंतिम अमूल अधिकार धार्मिक और भाशाई अल्पसंक्यकों को विध्याले खोलने, उनका प्रबंदन करने की स्वतंत्रता, कोई भी अल्पसंक्यक वर्ग अपनी पसंद की शेक्षनिक संस्ता चला सकता है, और सरकार उसे अनुदान देने में किसी तरीके का भेदभाव नहीं करेगी, ये केवल अल्पसंक्यकों के लिए जो भी अल्पसंक्यक दो प्रकार के परिभाशित है, धार्मिक और भाशाई अल्पसंक्यकों को अपनी बोली, भाशा, संस्कृती, भाशाली, पी, संस्कृती को सुरक्षित रखने का अधिकार, और धार्मिक और भाशाई अल्पसंक्यकों को विध्याले खोलने और प्रबंधन करने की स्वतंद्रत, I think 28 गलत हो गया है, 28 में क्या है, सरकारी स्कूलों में धार्मिक शिक्षा का प्रतिबंध और नहीं, यदि नीजी स्कूल में भी आप धार्मिक शिक्षा दे रहे हैं, तो वह आप बाध्यकारी नहीं कर सकते, जैसे सुर्य नमस्कार ये केस मध्य प्रदेश में हाई कोट गया था, तो वहाँ के हाई कोट ने का किस सुर्य नमस्कार किसी धर्म से जुड़ा हुआ नहीं है, बलकि एक प्रकार का व्यायाम है, इसलिए हाँ पर कोई धार्मिक शिक्षा की बात नहीं है, लेकिन किसी पर्टिकुलर धार्मिक शिक्षा को आप स्कूलों में नहीं दे सकते हैं, और किसी प्राइवेट स्कूल में भी देना है तो वह कंपल सरी नहीं किया जा सकता है फिर आर्टिकल 30 में वापिस आते हैं धार्मिक और भाषाई अलप संक्यको को विध्याले खोलना जैसे मदर्सा तो क्या मदर्सा पर सरकार प्रतीबन लगाएगी क्योंकि आर्टिकल 30 के तुने यह अधिकार दिया गया है क्या संस्कृत भाषा के लिए स्कूल खोलने का विशेश अधिकार है? है क्यों है? क्योंकि संस्कृत भाषा अब वास्तविक रूप में अलप संक्यको की हो गई है तो कोई बे अलप संक्यक वर्ग अपनी पसंद की शेक्षनिक संस्ता च कर सकती, जैसे इस समय अल्प संख्यक मंत्रालय में मंत्री कोन है? अल्प संख्यक मंत्रालय में जन्रली, अभी तक के रिकॉर्ड में कई बार मुस्लीमी मिलते थे मंत्री, अब जो इसमीता क्या बोलते हैं? सम्रती, रानी, मंत्री और राज्य मंत्री के रूप में एक इसाई समुदाय के व्यक्ति है, तो वो भी अल्प संख्यक समुदाय ही हैं दोनों के दोनों, इसलिए उनको इस मंत्रालय की जिम्मेदारी सोपी गई है, वापिस आईए अब जरा इस पर एक बार पूरे आर्टीक पर आएंगे हम मेनली, सबसे पहले हमने बात कहीं, चवदा से लेकर तो बाईश अब दोहरा नहीं रहें, तेईस की बात करते बलात श्रम, ये प्रतिबंदित है, चोबिस पर बात करें, छे से चवदा वर्ज के बच्चों को किसी ऐसे जोखिम वाले काम में लगाया नहीं जा सकता 20 को हो, 25 गार्मिक अंतकरन की स्वतंतरता, 26 गार्मिक कारेक्रम के लिए चल अचल संपत्ती को हो, या फिर अपना कारेक्रम का प्रबंधन को हो, 27 धार्मिक टैक्स नहीं 28 इस्कूलों में धार्मिक शिक्षा 29 धार्मिक और भाशाई अल्प संक्यक और 30 वही अल्प संक्यक अपनी स्कूल खोल सकते हैं और उन्हें सुरक्षित अपनी भाशा लीपी को रखने का अधिकार है फिर है आर्टिकल 31, 31, B, 31, C वैसे B को अब इसले भी नहीं पढ़ाया जाता क्योंकि 300A में से B को भी खत्म किया गया है आर्टिकल 31, A और 31, C के अनुसार अनुछेद 39B, 39C में वर्नित प्रावधानों को लागू करने के लिए यहां इसमें प्रावधान है कि संपत्ती किसी एक हाथ में केंद्रित नहीं होनी चाहिए कानुन को केवल इस आधार पर चुनोती नहीं दी जा सकती कि वो आर्टिकल 14 और 19 का उलंगन करते हैं 31A और 31C में लिखा गया है कि 39B और 39C के प्रावधानों को लागू करने के लिए आप केवल 14 और 19 के आधार पर चेलेंज नहीं दोगे पर आप इनके अलावा किसी आधार पर चेलेंज दे सकते हो हालाकि यदि 14 और 19 के अलावा किसी अन्यमूल अधिकार का उलंगन होता है तो न्याले उस विधी को शुन्य गोशित कर सकती है उधारन के लिए दि राज जे इस प्रकार की कोई विधी आर्टिकल 14 के उलंगन के साथ 15 का उलंगन करती हो तो विधी क्या हो जाएगी शुन्य तो 31 A और C वैसे अब इसको पढ़ना इसलिए भी सही नहीं है क्योंकि अब हम मानते हैं कि ये मूल अधिकार का कोई हिस्सा नहीं रहा पर हमें ये देखना है 39 B और 39 C क्या है DPSP में तो पढ़ेंगे लेकिन एक बार फिर याद करते हैं राज्य भौतिक संसाधनों का आवंटन इस प्रकार सुनिश्चित करेगा कि वह समाज के प्रतेक वर्ग को लाप पहुचाए मतलब इमेजिन करो कि राज्य ने जमीन ली और वह एक विशेश जाती विशेश धर्म के लोगों में बाट दी तो आर्टिकल चौदा कहता है कि राज्य तो विभेद करेगा नहीं तो सुप्रीम कोट कहेगा यहां यह चलता नहीं है यहां आपके वल चौदा के आधार पर उसको वाइलेट करने के आधार पर कैंसल नहीं कराएंगे और आर्टिकल 39C के अनुसार राज्य अपनी अर्थ विवस्ता का संचालन इस प्रकार करेगा कि उत्पादन और वित्रन के संसाधनों पर स्तमाज के किसी एक वर्ग का नियंत्रन न हो बलकि समाज के समस्त वर्ग 2020 CDS में था कि निम्नलिकित में से भारत के सविधान के कोन से आर्टिकल मौलिक अधिकारों के 14 और 19 में उल्लिकित प्रावधानों के अपवाध है मतलब उन आधारों पर वो खत्म नहीं होते आर्टिकल 31 A और आर्टिकल 31 C और कौन से आर्टिकल को लागू करने के लिए 39 B और 39 C आर्टिकल 32 जिसे हम कहते हैं Constitutional Remedies सवेधानिक उपचारों का अधिकार डॉक्टर अंबेट करजी के शब्दों में एक आर्टिकल जिसके बिना सविधान अर्थ ही नहें यह सविधान की आत्मा और रदय हैं मूल अधिकारों को लागू करवाने के लिए Supreme Court पाँच प्रकार की रिट रिट मतलब विशेश आदेश जारी कर सकती हैं पहला हैं बंदी प्रत्यक्षि करन, हीबस कारपस, परमादेश, मिंडामस, प्रतिशेद, प्रोहिबीशन, उत्प्रेशन, स्थार्टोररी, अधिकार प्रश्य, क्योव वारंटो अधिक बंदी प्रत्यक्षिकरन मतलब जिसे गिरपतार किया उसे मेरे सामने पेश करो सशरीर परमादेश हमारा ये आदेश है प्रतिशेद नयाले से कहना कि तुम उस मामले में शान्त रहो और उसे उस पर कोई चड़चा मत करो और उत प्रेशन तुम चुब बैठो रुसे मेरे पास भेजो अधिकार प्रच्छा किसी भी अधिकार संपन अथोरिटी से पूछे किस अधिकार के कारण आप ये निर्ने ले रहे हो इन दोनों में बड़ा अंतर है प्रतिशेद का जो मामला है जब कारवाई पूरी हो जाए और न्यायालय निर्नय देने वाला है और उत प्रेशन अभी कारवाई चल रही है तभी उसको मा अपने पास मंगवा लेना है उल्टा बोल दिया है एक बार फिर देख लेते हैं शाब्दी करता आपके पास शरीर है इसी वेक्टी को जबरनिरासत में रखने के सारवजनिक प्राधिकरन या व्यक्तिगत दोनों के विरुद्ध जारी किया जा सकता है परमादेश हम आदेश देते हैं नीजी व्यक्ति नीजी निकाय राष्टपति या राज्यपाल के खिराब जारी नहीं किया जा सकता केवल किसी भी संस्ता जो सरकार के द्वारा चल रही हो निम्लिकित में से कोन सी एक रिटकार्थ है आपके पास शरीर है मैं ये सवाल इसले दिखा रहा हूँ हिंदी रेख लो इसका ट्रांसलेट नहीं है तो अंग्रेजी के शब्द भी याद रखेंगे प्रतिशेद न्याईक या अर्धन्याईक संस्ता के विरुद्ध जारी किसी अधिनस्त न्यायले को अपनी अधिकारिता का अतीक्रमन करने से रोकना और उत्प्रेशन न्याईक अर्धन्याईक संस्ता के विरुद्ध प्रतिशेद रिट उस समय जारी की जाती है जब कोई कारवाही चल रही हो जबकि उत्प्रेशन रिट कारवाही समाप्त होने के बाद निर्ने समाप्ती के उत्देश्य से मतलब मैंने उल्टा बोल दिया था उत्प्रेशन में मामला खतम बस वो डिक्लियर करनी वाले थे कि उनसे का कि तुम उसको मेरे पास भेजो और अभी ही चल रही थी और सुप्रीम कोट ने कहा कि उस मामले को तुम कुछ भी मत करो शान्त रखो उसे प्रोहीबिशन मतलब प्रतिशेद और आपका क्या प्राधिकार है सार्वजनिक पद पर आसीन किसी व्यक्ती के यह जनरली ऐसा होता है कि मानलो किसी पर्टिकुलर पद में नियमों का पालन नकरते हुए किसी भी व्यक्ती को सरकारन उत्च पद पर बिठा दिया तो फिर सरकार के खिलाप यह उस व्यक्ती के खिलाप अधिकार प्रच्छा के तर सुप्रीम कोड पूछेगा कि आप किन अधिकारों के आधार पर यह शक्ति प्राप्त करते हो उच्चतम न्याले और उच्च न्याले की रिट अधिकारिता में अंतर सबसे बड़ा अंतर तो यही है कि सुप्रिम कोट केवल मूल अधिकारों पर ही रिट देगा जबकि हाई कोट सभी प्रकार के अधिकारों पर रिट जारी कर सकता है सर्वच्च न्याले केवल मौलिक अधिकारों के हनन की स्तती में रिट जारी कर सकता है उच्च न्याले किसी अन्य उद्देश के लिए उच्चतम न्याले की रिट अधिकारिता का प्रभाव पूरे भारत में है उच्च न्याले की रिट अधिकारिता का विस्तार संबंदित राज्य की सीमा में सुप्रीम कोड हाई कोड के विरुद्ध प्रतिशेद तथा उत्प्रेशन रिट जारी कर सकता है किन्तु हाई कोड सुप्रीम कोड के लिए ऐसा उत्प्रेशन और प्रतिशेद रिट जार पर एक सवाल, मान लीजिए कि आप रहते हैं मध्यप्रदेश में, आप घूमने गए थे केरल में, केरल में एक सरकारी संस्ता के व्यक्ती ने आपके मूल अधिकारों का उलंगन किया, आप वापिस अपने घर आए, और मध्यप्रदेश के हाई कोट में, अपने मूल अधिकारों के जरक्षन की मांग के लिए 226 के तहत मामला दायर किया, अब मध्यप्रदेश का हाई कोट, व्यक्ती को बुलाना चाहा रहा है, क्या ये संभव है या नहीं? पहले नहीं था, पर सविधान संशोधन करके हाई कोट कोई अधिकार दे दिया गया, कि वह किसी दूसरे राज्य के सरकारी संस्ता से जुड़ेवे व्यक्ती के विरुद्ध भी रिट जारी कर सकता है, मतलब मध्यप्रदेश का हाई कोट केरल के उस अधिकारी के खिलाब भी रिट जारी कर सकता है, पहले ये अधिकार नहीं था, सीडियस दोजार बीस, आर्टीकल बीस के अधिन उच्चतम न्यायले किस आधार पर राहत के लिए मना कर सकता है, मतलब सुप्रिम कोट के रहा भी मेरे पास मता हो, आंसर आना चाहिए केवल और केवल, क्यूँ, सुप्रिम कोट केवल फंडामेंटल राइट्स के लिए ही रिट जारी कर सकता है, व्यक्ति एक अन्य दूसरे न्यायले से उप्चार उपाय पा सकता है, किसी विवादित तत्यों की जाच की जानी चाहिए, याचिगा करता ने उस मामले पर फ्रयोज्य समूचित रिट के लिए मांग नहीं की है, इन आधारों पर मना नहीं कर सकता, लेकिन केवल एक आधार पर मना कर सकता है, वो मूल अधिकारों का उलंगन ना हो, अब आते हैं, मूल अधिकारों में 32 पढ़ाने के बाद छोड़ दिया जाता है, तो ये 33, 34 और 35 क्या है, जनरली मार्शल लौ की जग ज्यादा बेटर कहें, कि मूल अधिकार कुछ लोगों के सीमित रहेंगे, जो सेना में भड़ती होगा, क्या वो अभिविक्ती के नाम पर अंदर के राज बता सकता है मीडिया को, कभी भी नहीं, संसत को अधिकार है कि वो सशस्त्र बल, अर्द सेनिक बल और पुलिस बल, खूपिया विभाग एजन्सियों, अन्य के मूल अधिकारों को युक्ती-युक्त प्रतिबंदित कर सकते हैं, मार्शल लौ को असाधारन परिस्तिती जैसे युद्ध, अशान्ती, गंगा या कानून का उलंगन आदि स्तती में लागू किया जाता है, आपने सुनाओगा धारा 144, ये बहुत कौमन लगाया जाता है, 34, मार्शल लागू होने पर मूल अधिकारों पर प्रतिबंदित की शक्ती, सशस्त्र बलों के समुचित कार्य करने और अनुशाशन को बनाए रखना, आर्टिगल 35, केवल संसत को मूल अधिकारों को प्रभावी बनाने के लिए कानून बनाने की शक्ती, मूल अधिकारों के क्रियानवयन के लिए निर्देश, आदेश, रिट जारी करने के लिए सर्वोच्च न्याले या उच्च न्याले को सशक्त बनाना, लेकिन एक ओर था 35A, जो 370 में जब संशोधन हुआ, तो ये समाप्त हो गया, 370, क्या था 35A, पहले वहाँ पर केवल ये शर्ट थी कि जम्मू कश्मीर के जो मूल निवासी हैं, उनकी जमीन को कोई दूसरा नागरीक नहीं खरीच सकता, तो अब ये 35A को क्या कर दिया, ये समाप्त हुआ, 370 समाप्त, 370 रियल में केवल संशोधित हुआ है, तो यहां पर मूल अधिकारों के बारे में बात्चित खत्म, थोड़ा सा आपातकाल को देख लेते, मूल अधिकारों के साथ, 358 क्या कहता है, केवल युद्ध या बहारी आकरमन के आधार पर राष्टी आपातकार लागू है, तो आर्टिकल 19 का क्रियानवेन स्वतह, खतम हो जाएंगे वो, पर वो केवल कब, यदि आपातकाल का आधार कोई बहारी आकरमन है, लेकिन आंतरीक शांती तो नहीं हो सकता, आंतरीक सशस्त्र विद्रो की स्थती हो, 359 राष्टी आपातकाल के दौरान राष्टपती 20 और 21 को छोड़कर किसी भी मूल अधिकार के प्रवर्तन को निलंबित करतकता है, मतलब 20 और 21 कभी निलंबित? अब देखो, यहां रियल में स्थतह समाप्त नहीं होते, तो अगर हम बात्चित करें, तो्स्थतह समाप्त नहीं होते की जगा होना चाहिए, जो कभी समाप्त नहीं होते, तो सही उत्तर होता 20 और 21, क्योंकि यहां तो ऐसा लिखा है 59 में किसी भी मूल अधिकार के प्रवंतन को निलंबित कर सकता है मतलब वह निलंबन भी हुए नहीं है तो निलंबित कर सकता है लेकिन क्योंकि UPSC ने इसका अंसर दिया है 2121 में यहां स्वतन होना चाहिए शब्द क्या होना चाहिए आपात काल के दोरान समाप्त नहीं होते तो उत्तर आएगा 2021 2021 सीडियस भारत के सविधान के संदर्व में निम्नलिकित में से कोन सा कथन सही नहीं है कोन सा सविधान संचोधन था ये 22 में निवारक निरोध मतलब प्रिवेंटिव डिटेंशन सावधिक उप्चारों का अधिकार सविधान के भाग तीन में ही है उच्य नियाले की रिट अधिकारिता भारत के उच्यतम नियाले से ज्यादा कभी के लिए रिट तो आंसर आना चाहिए था केवल और केवल पहला 85 की जग श्यासी फिर 2020 भारतिय नियाय विवस्ता में रिट किसके द्वारा जारी की जाती है सुप्रिम कोट और निचली अधालते कभी रिट जारी नहीं कर सकती तो ये हैं राज्य के पंडामेंटल राइट्स नहीं बहुत लंबा जाएगा ये तो अब एक एक आर्टीकल देखने है फिर से वापिश एक समरी देख लेते हैं कौन सा आर्टीकल ऐसा है जो ये बताता है कि राज्य की परिभाशा क्या होगी कौन सा आर्टीकल संसत को ये बताता है कि आप तुप्रिम कोट और हाई कोट को मूल अधिकारों के सरक्षन के लिए सशक्त करोगे आर्टिकल 35 कौन सा फंडामेंटर राइट्स का आर्टिकल ये बताता है कि अध्यादेश या विधी के माध्यम से मूल अधिकारों को सीमित नहीं किया जा सकता कौन सा आर्टिकल धर्म की शिक्षा इसकुलों में देने से मना करता है 28 कौन सा टेक्स नहीं लगाने देगा धर्म क्या आर्टिकल 27 कौन सा आर्टिकल दोहरे संकट से बचाएगा आर्टिकल 20 दोहरे संकट 22 में प्रिवेंटिव डिटेंशन कि गिरपतारी के कारण जानना वकील से परामर्श करना 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने लाना नजर बंद वालों के लिए भी वही रहेंगे और किसी को तीन महिने से ज्यादा नजर बंद नहीं पर अगर ज्यादा करना है तो एडवाईजरी बॉडी बनाई जाएगी कौन सा आर्टीकल ये बताता है कि उपाधिया नहीं होगी कौन सा आर्टीकल नोकरियों में विभेद को मना करता है कौन सा आर्टीकल बच्चों के शोशन के विरुद्ध है चोबिस तेईस में तो बलाच श्रम की बात है चोबिस वाप बच्चों के सरक्षन की बात है कौन सा आर्टीकल बच्चों के प्रात्मिक शिक्षा या चौदा वर्ष्टक की शिक्षा 21A कौन से आर्टीकल में वर्णन है कि आप विदेश भ्रह्मन कर सकते हैं कौन सा आर्टीकल इस बात की ग्यारेंटी लेता है कि आप अपने धर्म का प्रबंधन और चल चल संपत्ति खरीच सकते धर्म के लिए 26 आर्टीकल 25 में क्या है अंतकरन की स्वतंत्रत कौन से आर्टीकल केवल भारत के नागरिक को ही मिलेंगे 15, 16, 19, 29, 30 कौन से ऐसे आर्टीकल है जो आपात काल में रद्ध नहीं हो सकते अगर बहारी आकरमन है तो अपने आप रद्ध हो जाएगा अगर हम बातचीत करें कि हमारे देश में जो मूल अधिकार है उन मूल अधिकारों में कौन सा आर्टीकल उन मूल अधिकारों का ग्यारिंटर है 32 जिसे हमने सविधान की आत्मा या रदय कहा कौन सा आर्टीकल ये बताता है कि विधी की स्थापित प्रक्रिया है विधी की स्थापित प्रक्रिया आर्टीकल 21 विधी द्वारा इस्थापित प्रक्रिया से ही प्रान और दैहिक स्वतंत्रता का समापनवंचित अंतिम रूप में कौन सा भारत में मूल अधिकार ऐसा है जो देश को ये प्रेरित करता है कि सभी लोग समान रूप से जीवाए थोड़ा सा ब्रेक ले लीते हैं मेरातन क्लास आप लोग बहुत बेहतर तरीके से पूरा कर रहें से प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए मैं आपका दो मिनिट का समय लूगा ताकि आपको आने वाले समय में एक बेहतर तरीके की जानकारी मिल सके यदि आप 2024-2025 की प्लानिंग कर रहे हैं 2024-2025 यदि आप एक प्रॉपर तरीके की गाइडलाइन, प्रॉपर तरीके से तयारी पूरा करना चाते हैं, तो आप जुड़ सकते हैं Unacademy के साथ, सवाल यह है कि क्यो Unacademy, तो यह सब्सक्रिप्शन वैसा सब्सक्रिप्शन नहीं है, जैसे बाकी प्लेटफॉर्म में, कोर् Unacademy सब्सक्रिप्शन है, जिसमें आपको किवब एक टाइम लिमिट बाउंडेड है, बाकि कोई बाउंडेशन नहीं है, आप अपने सब्सक्रिप्शन में सारे टीचर की कलास देख सकते हैं, एक कही सब्सक्रिप्शन पड़ जितने कलासे चल रही वो सब देख सकते हैं जितने टेस्ट हो रहे हो सब दे सकते हैं, अलग से सब्सक्रिप्शन नहीं लेना, इसी में आपको material मिलेगा, इसमें आपके doubt clearing होंगे, इसी में आपको complete classes मिलेगी, multi educators मिलेगे, और सबसे बड़ी बात, आपको अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका, तो यदि आप तयारी की planning कर रहे हैं और online platform ढून रहे हैं, तो मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि इससे best और कोई नहीं, पिछले दो वर्षों का अदबुत result आपके सामने हैं, इस्क्रीन पर आप देख सकते 170 से ज्यादा topper 2020 में, और 197 topper 2021 में unacademy नहीं दिये, सबसे बेहतरिन result, और इस स हमें unacademy ने एक बेहतरिन चीज किये, जो खास करके उन विद्यारतियों के लिए जो गरीब है, उन्हें लगता है कि वो, क्योंकि unacademy सबसे बड़ा platform है online में, जो सबसे ज्यादा free material उपलब्द कराता है, लेकिन कई बच्चों का कहना था कि हमें unacademy से classes चाहिए, minimum price में, तो unacademy लेकर आया, unacademy store, इसके माध्यम से आपको GS, CSET और Current Affair की classes बहुत minimum price में, ये recorded classes भी रहेगी, live classes भी रहेगी, ये module type है, module, module किसे कहते हैं, यदि आपनी YouTube पर बहुत कुछ कवर कर लिया, लेकिन आपको दो सबसे कवर करने हैं, तो आप unacademy store के माध्यम से कवर कर सक पर अगर आप Complete Preparation चाहते हैं, Complete Preparation, तो आपके पास है Plus और Iconic, Iconic क्या होता है, Iconic में आपको एक mentor अलोट किया जाता है, जैसे मान लीज़े, आप MK Live Refer Code यूज़ करेंगे, तो आपको दो mentor मिलेंगे, एक mentor तो मिलेगा, जो unacademy देगी, और एक मैं, क्योंकि आपने MK Live Refer Code यूज किया है, तो हर महीने, दो बार मैं आप लोगों से meeting करूगा, और आपके personal doubt, जो भी guidance चाहिए, वो आपको देते रहूगा, तो Iconic जो है, उसमें सारे plus benefit, one-to-one mentorship, discord नामक एप पर doubt solving session होते हैं, पूरी तरह से library, आपको open library खास करके digital library, और offline test भी इसमें उपलब्द कर आई जाते हैं, अब an academy offline mode में भी आ चुका English medium में, वहाँ भी आपको offline के साथ ये पूरा online subscription प्लस वाला मिल जाता है, प्लस में सारी चीजे मिलेगी, बस mentor नहीं मिलते हैं, बाकि आपको C-set, G-S, current affair, question test, series, doubt solving, सारी चीजे मिलती है, material भी आपको लेना नहीं है, सारा material, आपक free of course लिया जाता है, Iconic में physical material मिल जाता है, प्लस में आपको पूरा digital material मिल जाता है, ताकि आप बेटर तरीके से तयारी कर सके, MK-LiU हमारा refer code है, यह क्या होता है बई, तो हमारा यह refer code आपको instant 10% discount और सबसे best offer उपलब्द कराता है, साथी साथ MK-LiU में हम doubt clearing के माध्यम से आपको guidance उपलब्द कराते हैं, mock test आप हमारे वाले test देते रहोगे, personal mentorship हमारी तरब से मिलती हैं, और unacademy के वो सारे benefit, एक ही course मे pre-mains interview, सारी तयारिया आपको उपलब्द कराई जाती है, तो यह है unacademy online platform, भारत का सबसे best platform, अगर आप इस से better platform ढूण पाए तो मुझे comments करिएगा, बाकि आप लोग अपने मेरा थन class को पूरा देखिएगा, मेरा दावा है कि इस class के बाद, न केवल revision आपका better होगा, बल कि इस class को आप 2-3 बार देख लिजे, आप Indian geography में 10 में से 7-8 सवाल केवल इस class से ही attempt कर लें, प्रॉपर याद करेगा इसके material को, PDF को हमने इसी class में नीचे link कर दिया है, तो सभी को बे stop luck, continue देखते चलिए, मेरा थन class, धन्यवाद, तो साथ गंटे हो चुके हैं, मतलब साथ नी आठ, सुभा पाँच और अभी तीन, आठ गंटे ठीक लग रहा है अभी, मतलब ऐसी पील नहीं हो रहा है के हतोडे पड़ने रहे हैं, अभी सामान्य जीवन चल रहा है, तो कोशिच रहें, अगले एक देड़ घंटा तो नॉर्मल, आदा घंटा थोड़ा, मतलब ठीच ना चाह रहे हैं, साथ सवा साथ बची की प्लानिंग करते हैं कि ब्रेक लेंगे, ब्रेक मतलब कल तक के लिए, कल थोड़ा सा लेट रहेगा, साड़े साथ नहीं, आट बचे, ताकि थोड़ा सुबर सुबर लेट भी उठे तो भारी ना लगे, यहां से जाने के बाद पढ़नी की कोशिश, मतलब बस आराम से बैठना और सोचते रहना है, तो तुम अगर सोच रहे हो कि अब मैसर जाके पांच घंटे और पढ़ूगा, तो इसका केवल इतना सा परिनाम होगा कि एसीडिटी हो जाएगी पढ़ाई की, पढ़ाई की भी एसीडिटी मस्तिक्ष में होती, फिर कल जब आप बैठोगे, तो बात चल कुछ और रहेगी और दिमाग चलेगा कही और, तो बिलकुल आराम से दस घंटे का तारगेट बहुत परियाप्त कर लिया है, और यह बैठनी की आदा देगो, सुबह पांच घंटे कंटीनु फिर मानलो कि जब अबर जस्ती एक घंटा और, लेकिन उसके बाद धेर होना शुरू हो सकते हैं, तो मेरी अंतिम कैपेसिटी तेरवे घंटे तक है, 2013 का या बारा का समय था, जब तेरा घंटे से ज्यादा क्लास हुई है, तो मतलब, नहीं मुझे हो चुके, तो मतलब, यह जो हिस्सा है, ऐसा लग रहा था कि अब यह बन कर देगा, मतलब, बहुत परेशान हो गया कि अब तो रोको, तो मैंने चलती क्लास में, दो रुपए का उस तमया तीन रुपए का पारले जी आता था, तो उसका सेवन पांच मिट का ब्रेक लिया, और फिर एक घंटा और ज चुका है, तब मेरी तोन निकली भी नहीं थी, आप निकल गई है, तब मेरी जो उड़ जाये थी, तब मैं अविवाहित था, तो उस कारण से क्या होता है, कि एनरजी और उड़ जाये तोड़ी ज्यादा रहती है, तो उसका परिनाम होता है कि आप 14 गंटे, 13 गंटे जेल तो मुझे नॉर्मल था, पर मतलब मैंने जो सबसे लंबी क्लास इसलिए हो राजस्थान में रही, जहां पर 11 गंटे नॉर्मल हो जाता है, बड़ अब ये क्लास इसलिए भी मुझे अच्छी लगती कि इस से देखो, अगर ये 15 दिन हो जाये न क्लास, तो आपकी हैबिट म इसलिए किया करो, ताकि तुमारी सीटिंग हैबिट थोड़ी सी इंप्रू हो सके, आई अब हम वापित जीवन पर लोट रहे हैं, अभी तक हमने क्या-क्या पड़ा एक नजर देख लेते हैं, सबसे पहले तो हमने बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलोजी को देखा, फिर उसके बाद हमने अपने सविधान का historical background जाना, फिर हमने सविधान के निर्मान में जो दो वर्ष 11 मैने 18 दिन लगे, उस दोरान क्या-क्या घटनाकरम हुआ, फिर उसके बाद हमारे सविधान की विशेशताओं को हमने समझा, फिर विशेशताओं के बाद हमने देखा कि हमा सविधान के sources क्या-क्या थे, और फिर sources के बाद हम आए हमारा भाग पहला, जिसमें हमारे देश के बारे में समपुर्ण जानकारी दी गई है, भाग दूसरा नागरिक जो देश के अंदर के नागरिक है, उन्हें नागरिक ता किना आधार उपर मिलेगी और फिर सबसे महत और सबसे बड़ा भाग भी कह सकता हूं है वो है आर्टिकल बारा से लेकर आर्टिकल पैतीस तक के फंडामेंटल राइट्स जो तीसरा चैप्टर था अब हम सविधान के चौथे चैप्टर पर हैं जिसका नाम है DPSP या राज्य के नीती निर्देशक तत्व अब समझेंगे फिर से एक बात कि यहां राज्य को एक तरीके से डाइरेक्शन देने वाले नियम है पर यहां कानूनी रूप से नहीं है बलकि यहां नैतिक रूप से उन्ने एक डाईत्व सौपा गया है कि राज्य का काम क्या होगा पर राज्य का अभिप्रा यहां पुनब बतादू मैं कि वही राज्य है जो कि आर्टिकल 12 में वड़नीत है अन्यता राज्य की परिभाशा आज आपने जानी जिसमें चार चीजे होती है वो राज्य होता है जनसंक्या, इस्थाई, भोगोलिक, शेत्रफल, संगटित सरकार और संप्रभूता लेकिन जो आर्टिकल 12 था उसने हमें बताया कि राज्य का मतलब भारत में सरकार का कोई भी संस्तान तो वही राज्य को एक जिम्मेदारिया दी जा रही है कि आप नागरीकों के लिए क्या-क्या कदम उठाओगे fundamental rights राजनितिक अधिकार हैं, राजनितिक justice हैं तो वही DPSP सामाजिक और आर्थिक justice लाने की कोशिश करेंगे DPSP में आप Supreme Court में या High Court में कोई DPSP के उलंगन के लिए जा नहीं सकते DPSP आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल 51 तक रहेंगे और इस 51 तक में एक-एक आर्टिकल हमें पुना देखना और याद करना है सभी ना हो लेकिन बहुत महतुपुर्न आर्टिकल जो भी रहेंगे हम उसे याद करते वे रिपीड भी करेंगे ताकि हमें पता रहे कि हमें किस आर्टिकल में क्या-क्या बताया गया, आर्टिकल 36 में राज्य की परिभाशा दी गई है, वही परिभाशा सेम, इसको कहते ने कि हमारे देश का सविधान इतना लंबा क्यों हो गया, कई चीजे दो-दो बार बता दी, जो बार जो बात आर्ट आर्टिकल थर्टी सेवन में ये सपष्ट किया कि DPSP वाद योग्य नहीं है, मतलब आप उनकी मांग किसी नयाले से नहीं कर सकते पर वो नहीतिक जिम्मेदारी है, सरकार की कि वहां आपको उपलब्ध करा है, फिर मैंने आपको बताया कि ये क्यों लाना पड़ा, क्योंकि हमारे देश के सविधान सभा के लोग हमारे नागरीकों को बहुत सारे अधिकार देना चाहते थे, इसका सबसे बड़ा कारण है कि दूद का जला शाच भी फोक फोक कर पीता है, हमने इतने वर्षो की गुलामी जेली, अब आजादी मिली, तो हम चाहते हैं कि अपने नागरीकों को जी भरके अधिकार दे दे, लेकिन अधिकार नागरीक के विरुद्ध स्तरक्षन उपलब्द कराते हैं, तो कई ऐसा ना हो कि नागरीक को इतना ज्यादा शक्तिशाली बना दे, कि शाशन की काई कुछ भी ना कर सके, तो हमने DPSP के रूप में भविश्वर्ती अधिकारों को शामिल किया, और इसे हमने किसके सविधान से प्रेरित होकर लिया, आयरलेन के सविधान से प्रेरित होकर कि भई DPSP हमारे देश में ला देते हैं, ताकि जो अधिकार भविश्य में दिये जाने हैं, वो DPSV में डाल देंगे, तो सबसे पहले तो चैप्टर चवु था, आर्टिकल 36 से कावन, आइरलेंड के सविधान की संकल्पना, सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र, गेरवाद योग्य और सरकारों के लिए नैतिक निर्देश, एक तरीके से मोरल आदेश कहलाएंगे, ग्रेंविल ओस्टिन ने नीती निर्देशक तत्वों को सामाजिक वंचित के विकास को आगे बढ़ाने के उद्देश से प्रेरित बताया, वही ग्रेंविल ओस्टिन ने इस किताब में ये लिखा है कि DPSV का मुख्य मकसद, सामाजिक रूप से पिछडे लोगों को लोकतंत के भीतर समाहित करना, उनकी प्राटिसिपेशन को बढ़ाना है, निमलिकित में से किसने राज्य की नीती के निर्देशक तत्वों को सामाजिक अपवर्जन के लक्षों को आगे बढ़ाने के उद्देश के रूप में माना, वही ग्रेंविल ओस्टिन जिसने हमारे तीन सि फिर पहला है अर्टिकल 36, राज्य की परिभाशा और राज्य की परिभाशा का मतलब आपको पता है, राज्य की कोई भी संस्ता, अर्टिकल 37, निती निर्देशक तत्वों को लागू करना सरकार के लिए कानूनी रूप से बाध्यकारी तो नहीं है, किन्तु नैतिक में कोई बहुत बड़ी बात बताई नहीं है तो पहला DPSP शुरू होता है 38 से और 38 में लिखा गया है कि राज्य सामाजिक आर्थिक और राजनितिक कल्यान के लिए न्याय पर आधारित सामाजिक व्यवस्ता की इस्थापना का प्रयास करेगा मतलब न्याय पर ऐसा व्यवस् बनाने की कोशिश करेगा देश में कि किसी भी व्यक्ति को उसके विकास के आउसर समानता के रूप में प्राप्त होंगे आर्टिकल 39 महिला पुरुष के जीवन यापन के समान आउसर समान कार्य के लिए समान वेतन धन और उत्पादन के साधनों का समाज में समरूप वितरन मतलब 39 को हमें याद रखना है महिला पुरुष समानता इस्थापिद करना 39B और 39C हम देख चुके हैं जिसके लागू करने के लिए चर्चाए क्या होती है तो 39A पर आजाते है बस सभी को समान और निशुलक कानूनी साहता मतलब अगर हमारे देश में कोई गरीब व्यक्ति है जिसके पास वकील करने का भी पैसा ना हो तो सरकार उसे वकील उपलब्ध कराएगी तो हमारे देश में सभी को कानूनी साहता मिलेगी ये किस आर्टिकल में लिखा है 39A 39B क्या था 39B लिखा हुआ है कि आर्थिक संसाधनों का वित्रन सरकार कुछ ऐसे करेगी कि वह एक जगह पर संग्रहित ना हो और इसलिए हमने पढ़ा था कि 39B और 39C को लागू करने के लिए यदि किसी चीज में 14 और 19 का उलंगन हो भी जाए तो हम उसको न्यायले में चेलेंज नहीं कर सकते ऐसा 31 के लिए किया गया था फिर आर्टिकल 40 जो की महात्मा गांधी के विचारों का है ग्राम पंचायतों के गठन हे तू राज्ज तो हमारे देश में तो ग्राम पंचायत 2 अक्टूबर 19 आ गये थे लेकिन उसे सवेधानिकता मिली 1992 में 73 सम्विधान संशोधन के माध्यम से तो इसका मतलब कि सरकार ने प्रयास किया 40 आर्टिकल को पूरा करने के लिए ही पंचायतों को सवेधानिक मान्यता दी गई 41 राज, काम, शिक्षा के साथ ही बुढ़ापे बिमारी जैसे अभाव की दशाओं में लोग सहायता सुनिश्चित करेगा राज, काम, बुढ़ापा, बिमारी जैसे अभाव की दशा में लोग सहायता सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा मतलब आर्टिकल 41 को अगर सिंपल सी बात कहें तो राज उन लोगों के लिए जो विशेश सम्हू में आते हैं जिसमें खास करके बुजुर्ग लोग कहिए उनकी सहायता करने के लिए पेंशन जैसी यूजनाएं लाएगा आर्टिकल 42 काम की न्याय संगत दशाय और प्रसूती सहायता maternity 8 का मतलब कि जब कोई भी महिला जो कर्मचारी हैं और गर्बधारन की अवस्ता में हैं तो उन्हें सवेतन छुटी दी जायेगी अब तो पुरुष को भी क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो आर्टिकल 14 का उलंगन है कि लिंग के आधार पर विभेत किया जा रहा हैं तो वापीस आते हैं थर्टी नाइन से शुरू करें थर्टी नाइन में लिखा हुआ हैं कि पुरुष और महिलाओ को समान कार्य का समान वेतन थर्टी नाइन ए निशुलक कानूनी सहयता पॉट्टी पंचायतों के स्थापना फॉट्टी वन बुजुर्ग लोगों के लिए विशे सुरक्षा मतलब उनकी सहयता फॉट्टी टू काम की न्याय संगत दशाय और प्रसूती सहयता पॉट्टी थ्री ए या पॉट्टी थ्री पर आईए पहले मिनीमम वेज राज्य न्यून्तम मस्दूरी और श्रमिकों के हितों को सुरक्षित करने का प्रयास करेगा हमारे देश में जितने भी संगठित बॉडिज हैं उन सभी को ये निर्देश दिये गए हैं आर्टीकल 43 ए उद्ध्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की मतलब कोई इंडस्ट्री में जो मेनेजमेंट करने वाले बोर्ड होते हैं उनमें एक व्यक्ति स्वतंत्र निर्वाचित होता हैं किन के द्वारा मजदूरों के द्वारा और वो किन का प्रतिनिधित्व करता हैं मजदूरों का ताकि जो भी निर्दने उद्ध्योग में लिये जाएं उसमें मजदूरों की भी सहमती पूछी जाएं 43 B क्या है? सहकारी समीतिया कब हुआ? 2011 97 मतलब यह किस किस में आया? 19 में 43 B में वो तो पंचायत वाली जगह पे चले गएं अगर हम सिंपल सी बात कहें तो उद्ध्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागेदारी 43 A और सहकारी समीतिया राज्य बनानी में मदद करेगा 43 B 44 44 समान अक्षर है समान नाग्रीक सहीता 45 बड़ा इंपोर्टेंट 6-14 वड़्श के बच्चों को निशुलकोर अनिवार्य शिक्षा तो निशुलकोर अनिवार्य शिक्षा 21 A में हैं 45 A में हैं Constitutional Amendment तो फिर रिपीट कर रहे है 39 पुरुष महिला समान था 40 पंचायत 39 A निशुलक कानूनी सहयता 41 बुजुर्ग लोगों का 42 काम की न्याय संगत दशाय और प्रसूती सहयता 43 43 जो भी प्रबंधन होगा उसमें मजदूरों का पार्टिसिपेशन होगा 43 A Sorry, मैंने चाहिए 43 पहले 43 राज्य न्यूंतम मजदूरी और श्रमीकों के हितों को सरक्षित करेगा 43 A प्रबंधन में मजदूरों का पार्टिसिपेशन 43 B सहकारी समीतिया 44 समान नागरीक सहीता 45 शिक्षा 6 से 14 वर्ष के बच्चों की 46 SC और ST के लोगों के कल्यान के कार्य 47 कूपोशन या भोजन का व्यवस्ता सभी के लिए 48 A क्रिशी और पशू पालन को बेहतर तरीके से प्रोथ्साये 49 जो भी हमारे देश के समारक हैं उनकी रक्षा का दाईत हुआ 50 कार्यपालिका न्यायपालिका का विभाजन 50 वने अंतर राष्टिय शान्ति की गए तो Fundamental Rights यहां पर अब डाल दिये गया तीन से लेकर 14 वर्ष जीरो से लेकर मैं इसको देख लोगा लेकिन जीरो मतलब ज्यादा नहीं हो जाएगा जीरो से चवदा लिखाए ठीक है तो इसको जीरो से चवदा देख लेना अब आईए आर्टिकल 46 थोड़ा सा याद करते हैं 46 को हम लोग ऐसे याद रखेंगे कि भई हमारे आजादी का समय तो उस समय तो हमने भरपेट पार्टी मनाई आजाद हुए तो भई पार्टी तो बनती हैं और 47 का मतलब पोशन उपलब्द करवाना और लोग स्वास्त का राज प्रयास करेगा 46 तक तो हम समानता की बात करते थे जैसे कि SC और ST मांग करते रहे तो 46 को ऐसे याद 47 को इस प्रकार से 44 भी मुझे नहीं लगता कि दिकत जाएगे अब आते हैं इसमें 48 जब हमारा भरपेट पोशन हो गया तो हमने फिर पशुओ पर भी ध्यान देना शुरू किया तो हमारी पुर्ती के बाद हमने पशुओ के कल्यान की बात कही फिर 48 ए आया यह पर्यावरन की बात करेगा इसका मतलब है कि पहले पशुपालन और कृषि और फिर उसके बाद पर्यावरन यह सब ए वाली चीजे बाद में डाली गई है 42 सविधान संशोधन के माध्यम से 48 कृषि और पशुपालन की दिशा में राज्य के दायित्व 48 A पर्यावरन सरक्षन और वन्य जीव आधी का सरक्षन 49 कैसे याद रखेंगे इस दुनिया में सात अजूबे सात अजूबों का स्क्वेर 49 सरक्षन की गैरेंटी लेता है भई सात अजूबे हुए और सात का स्क्वेर 49 फिर आते हैं 50 जो की 50-50 की बात करता है कि जुडिश्री और एक्जीकेटिव पूरी तरह से क्या है ये जगडा कब से शुरू हुआ था सुप्रीम कोट बंगाल का वहां पर इस्तति ऐसी ही शुरू हो गए तो वास्तविक रूप में हमने उसे अर्टिकल 50 में एक्स्प्लेन किया कि दोनों चीजे बिलकुल अलग-अलग है आर्टिकल 51 अंतर राष्टिय शांती को बढ़ाने हे तु राज प्रयासरत रहेगा आर्टिकल 50 एक तरीके से संसदिय व्यवस्ता का प्रावधान भी है कैसे क्योंकि अगर ये संसदिय व्यवस्ता नहीं होती तो वहां केवल जुडिश्री और एक्जिकेटिव का सेप्रेशन नहीं बोला जाता फिर वहां बोला जाता जुडिश्री, एक्जिक्यूशन और लेजिस्लेशन का सेप्रेशन आर्टिकल 50 को अप्रत्यक्ष रूप से पार्लियामेंटरी सिस्टम से भी कई बार जोडा गया है तो 51 अंतिम DPSP है जो इस बात की गैरेंटी लेता है कि राज्य क्या प्रयास करेगा अंतर राष्टिय शान्ति एक बार फिर से याद कर लेते हैं 39 महिला पुरुश की समानता समान कार्य का समान वेतर 39 A मुप्त का वकील मिलेगा गरीब लोगों को 40 41 42 काम की न्याय संगत दशाय और प्रसूति साहयता 43 मिनीमम वेज निवन्तम मजदूरी 43 A उनके मेनेजमेंड में मजदूरों का पार्टिसिपेशन 43 B 44 समान नागरिक सहीता 45 14 वडश तक के निशुलक शिक्षा 46 से और स्ट के समान सरक्षन 47 पोशन की आवश्यक्ताओं को पूरा करना इसलिए तो राज्य कही प्रकार के योजनाओं के माध्यम से चावल, गेहू, न्यूट्रियन पूरा करने का काम करता है 48 कृषि और पशुपालन 48 A पर्यावरन 49 राष्टिय इसमारकों का सरक्षन 50 जुडिश्री और एक्जीकेटिव लेजिसलेटिव नहीं है, जुडिश्री और एक्जीकेटिव और 51 A अंतर राष्टिय शान्ति ठीक है राज्य की लोक सेवाव में न्याय पालिका को कार्य पालिका से प्रतक करने के लिए राज्य कदम उठाएगा चैप्टर चार कहे या भाग चार 42 वे सविदान संशुदन के द्वारा क्या-क्या जोडे गए 39 A 43 A 48 A 48 पर्यावरन प्रबंधन में मश्दूरों का और निशुलक कानूनी सहयता 44 वे सविदान संशुदन 38 वन राज्य द्वारा लोक कल्यान की अभीवरद्धी का प्रयास और 97 वा सविदान संशुदन 2011 आर्टीकल 43 B सहकारी समीतिया मूल अधिकार और निती निर्देशक तत्व के जगडे में मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संग में दोनों एक दूसरे के पूरक और दोनों का उद्देश सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक लोकतंत्र की स्थापना फिर आते हैं 51 A कब लाए गएं 1976 42 Constitutional Amendment सरदार स्वर्न सिंह समीति माननिय इंद्रा गांधी जी के कार्यकाल में कितने थे उस समय, आज कितने है और यह कहां से प्रेरित है सोवियत स्थंग उस समय के USSR से क्योंकि लोग जितने अधिकारों की मांग कर रहे थे वे अपने कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहे थे सोवियत संके सविधान से सरदार स्वन सिंह समीति 42 सविधान संशोधन आर्टिकल 51A भाग गेर बाद्ध्यकारी का मतलब कि अगर कोई नागरीक इन कर्तव्यों का पालन न करें तो उसे दंड दिया पर वर्मा कमीटी 1999 में बनी थी उसने सरकार को सिपारिश दी कि इसको क्या करिये पर क्या सरकार ने बाद्धेकारी किया क्या ये बाद्धेकारी होने चाहिए अगर इन्हें बाद्धेकारी करना है तो पहले DPSP को बाद्धेकारी कराईए अगर इन्हें बाद्धेकारी करना है तो पहले सरकार अपने दाईत वो का निर्वन पूरी तरह से कर ले, उसके बाद नागरीकों से उम्मीद करे क्यों, पहले सरकार क्यों, क्योंकि वो शक्ति शाली है, उसके पास संसाधन है, उसके पास पूरा तंत्र है, उसके पास सवेधानिक शक्तिया है, इसलिए पहली जिम्मेदारी उसकी बनती है, फि क्योंकि हमारे पास बहुत नियुन्तम अधिकार है, क्योंकि हमारे पास कोई तंत्र या सिस्टम नहीं है, तो आए जरा देखते हैं, fundamental duties, सबसे पहली, याद रखना त्यान से सुनेंगे, UPPCS या किसी स्टेट PCS का इंटर्व्यू हो, तो कुछ याद करो ना करो, दो चीजे रटी हो, उद्देश्चिका और मूल कर्तव्य, कई बार इंटर्व्यू बोर्ड में बैठते हैं, पहला ही सवाल, बताओ मूल कर्तव्य, वो इसलिए ऐसी उम्मीद करते हैं, उन्हें लगता है कि जिस नागरिक को हम भड़ती करने जा रहे हैं, उसे अपने कर्तव्य तक पता नहीं हैं, तो वह क्या खाक अच्छी सर्वि यही दाग दिया जाता है, वो पहला हमारा कर्तव्य है, सम्विधान का पालन, ओवियसली पहला कर्तव्य तो जिसमें लिख रहे हैं, उसका ही पालन होगा, दूसरा, राष्टिय आंदोलन, जिसके कारन सम्विधान लिखा गया, वो था राष्टिय आंदोलन, उसके आदश जो थे उनका पालन करना तीसरा भारत की संप्रभूता एकता अखंडता की रक्षा करना ऐसे बयान नहीं देना जिससे देश की एकता और अखंडता को खत्रा पहुचे जैसे किसी ने कह दिया कि अब तमिल नाडू एक तमिल प्रदेश या तमिल देश बनेगा तो ये पूरी अमिधान का पालन फिर राष्टिय आंदोलन फिर उद्देश शिका में आ जाओ उद्देश शिका के महतुपुर्ण बिंदू फिर देश की रक्षा सभी के लिए भाईचारा बंधूता उद्देश शिका का निचला पॉइन बंधूता वाला फिर मिश्रित संस्क्रती की गवरव शाली परंपरा का महत्व समझे और उसका रक्षन करे मिश्रित मतलब सभी का साथ तभी का विकास ये संभव किसमें कहा गया है आर्टीक हमारे आर्टीकल 51 ए में छटवे नंबर का मूल करतव्य साथवा पर्यावरन को बचाओ आठवा वैज्यानिक कोई भी व्यक गश्यानिक बात आर्टी मन की बात जाने तो जानो क्या उसका भी कोई विज्ण है उसे अचानक किसी प्रकार की शिधी प्राप्तत्मत मानो इसे कहेंगे व्यज्यानिक दृष्टी को सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा कोई वैक्ति बस जलाने जाए तो उसे को रुको! य शेत्र में उतकर्ष की और बढ़ने का प्रयास, लंबी लंबी कक्षाओ को लेकर सिलेबस पूरा कराओ, क्योंकि हर शेत्र में बेहतर से बेहतर करना है, 6-14 वर्ष के बच्चो हेतू, प्राथमिक शिक्षा, प्षियासिवा सविधान संशोदन 2002, और मूल कर्तव्य 11, तो फि सविधान का पालन करेंगे राष्ठि आंदोलन के आदर्शो का पालन, भारत की प्रभूता, एक्ता, अखंडता की रक्षा, देश की रक्षा, सभी के लिए भाई चारा, सामसीक या मिश्रित संस्कृती की गवरोशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका रक्षन करे, प् ज्यानिक दृष्टी कोन, संपत्ती की रक्षा, सभी शेत्र में उतकर्ष की और बढ़ने का प्रयास, 6-14 वर्ष के बच्चो हेतु प्राथमिक शिक्षा, 86 सविधान संशोधन, 2022 पर आए, भारत के सविधान के भाग चार क में, निम्न लिखित में से कोन सा एक, भारत के प नहीजें, नहीं कहीं, नहीं बोल रहा है वो नहीं नहीं दो रहा है कि कोन सा नहीं है, अब दिको, सुनने में तो ऐसा लग रहा होगा, सभी दिख रह सर की नहीं है, पर रास्तिय सेवा देना मतलब, राष्ट की रक्षा, इस्त्री की मर्यादा के लिए अपमांजनक व्योहार का परित्याग, भाई चारा, मतलब सभी के साथ समान था, एकात्मक राष्टिय संस्कृती थी, कि मिश्रित राष्टिय संस्कृती थी, आंसराना चाहिए था, इसलिए शब्दों पर ध्यान दे, कैसी संस्कृती का परिपोशन करना है, मिश्रित, अन्यविंचन और सुधार तो साइन्टिफिक हो गया न, साइन्टिफिक विचार, और आते हैं अब एक सविधान तंशोधन, किस चैप्तर में सविधान तंशोधन है, भाग बीस, चैप् आर्टिकल 368, यह एक ताकत है, कि हमारे देश में जो इतनी बाते लिखी गई, क्या उसे बदला जा सकता है, या नहीं, तो उसे बदला जा सकता है, दो तरीके से, एक तरीका कहलाता है, इस्पेशल मेजोरिटी, विशेश, और दूसरा तरीका कहलाता है, इस्पेशल मेजोरिटी, विशेश, बहुमत, प्लस, पचास प्रतिशत, राज, आधे से, आधा या आधे से, अधिक चल जाएगा, अब ध्यान से समझेंगे, बहुमत की जगह हमने वर्ड क्या यूज कि क्या, क्योंकि बहुमत का मतलब तो होता है, 50% प्लस, लेकिन विशेश का मतलब कोई भी आकडा, अब हमने वो आकडा क्या तहे किया, दो तीहाई, मतलब 66.67%, यदी सविधान में परिवर्तन करना है, तो सबसे पहले तो आप, उसे लोक सभा में, या राज सभा में, कही भी ला सकते हैं, दूसरा, क्या आप उन्हें ज्वाइन सेशन से पारित कर सकोगे, लोक सभा से अलग और राज सभा से अलग पारित करना होगा, किस बहुमत से, दोनों में ही, दो तीहाई, यदी कोई ऐसा मामला है, जो संगिय विशय का नहीं है, फेडरल विशय नहीं सबसे ज्यादा जरूरी बात कि सविधान संशोधन के मामले में, राष्टपती के पास कोई वीटो पावर उन्हें अनुमती देनी ही पड़ेगी, तो दूसरा सविधान संशोधन सेम है, दूसरा मतलब विशय बहुमत प्लस 50 परसें राज, इसमें बस नहीं चीच क्या है, कि वो तब तक माना नहीं जाएगा जब देश के 28 राज्यों में 14 राज्य मिनीमम उसको सपोर्ट ना करें, सविधान संशोधन भाग 20 आर्टीकल 368 कहां से लिया गया, दक्षिन अफरीका के सविधान की संकल्पना, पहला है विशय बहुमत वाला, दूसरा है विशय बहु की अनुमती, अध्यान जिसम्झे, अमेरिका में भी हाई लेकिन अमेरिका में विशय बहुमत उन्होंने कौन सा आकडा लिया है, अब हमारे यहां पर два थाई लिया तो हमने का भी थोड़ा सा लचीला है, अमेरिका में सविधान संशोधन बहुत मुश्किल बहुत कथिन न और तीन चव उथाई में बहुत अंतर आ जाता है। दूसरा हमने का अभी इतना सरल भी नहीं है। कुछ मामलों में भली दोती हाई की बात हैं। लेकिन आधे राज्यों ने भी हां कहना चाहिए। इसका सबसे बड़ी आउधारन है। GST जैसा मुद्दा उनिस सो निन्यानवे में पहली बार विचारनी आया। लेकिन पारित कर पाये हम 2017 में इसका मतलब की अठरा साल लग गए इस बात का इंतजार करने में की मेजोरिटी भी मिल जाएगी और आधे राज्यों की अनुमती भी। बहुत मुश्किल निर्नय सविधान संशोधन विदेग संसत के दोनों सदनों में किसी में भी प्रस्तुत। संशोधन विदेग प्रस्तुत करने हैं तो राष्टपती के पूरवानुमती की आवश्यक्ता संशोधन विदेग राज्य विधान मंदल में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता मतलब राज्य सविधान मंदलो द्वारा सविधान में संचोधन प्रक्रिया प्रारंभ। लेकिन अमेरिका में राज्य भी सविधान संचोधन की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। अरक्षन बिल जो राज्य सभा ने पारित करके रख लिया, लेकिन आज तक लोग सभा में पारित नहीं हुआ है, अगर ऐसा होता कि ज्वाइन सेशन तो अभी तक शायद ये पारित भी हो जाता, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि यहां लोग सभा से अलग, राज्य तो महिला अरक्षन बिल राज्य सभाने पारित कर दिया, लेकिन अभी तक लोग सभाने पारित नहीं किया, संसत से पारित होने के बाद संशोधन विधयक को राष्टपती अनुमति देने के लिए बाद्य पुनर विचार करने के लिए भी लवता नहीं सकता, क्या सविधा संशोधन विधेयक मंत्री के अलावा गेर मंत्री कोई भी व्यक्ति जो संसत का सदस्य ला सकता है जी हां तो यह एक ऐसा विधेयक है जो सरकारी विधेयक के रूप में भी आ सकता है और प्राइवेट विधेयक के रूप में भी आ सकता और कई बार आया भी है जिन मामलों में बढ़ जाया जायाना जाया गाया, अमानों की 50% रणयों में मत जानना है, वहां कौनसा भूमत चाहिए? साधारन भूमत, वहां विशेज भूमत की जरूवत. कम से कम आधे राज्य विधान मंदलों को मत केवल उनी सविधान संचुदन विधेक के संदर में दिया जाएगा, जो सविधान के संगिय धाचे को, अब देखों, संगिय धाचा फेडरल स्ट्रक्चर का सिंपल सा मतलब है, कि हमारा देश कई अलगलक राज्यों जैसी छोटी काईयों से मिलकर बना राष्ट है, तो इनके इंट्रेस्ट की कोई बात होगी, तो वहां उनकी अनुमती ली जाएगी, जहां उनके इंट्रेस्ट की बात नहीं, वहां कोई अनुमती नहीं ली जाएगी. 2013, भारत के सविधान में संशोधन केवल लोकसभामेक विधेयक की पुनर स्थापना, यदि ऐसा संशोधन सविधान के संगिय चरित्र में परिवर्तन की मांग करता है, तो संशोधन कानुसमर्तन भारत के सभी राज्य, क्या कहेंगे, दोनों गलत हैं, आधे से जबनी, भारत के राष्टपती की पुर्व सिफारिश की अपेक्षा होती है, मतलब पहला वाला तो और केवल इसी के बलबूते आगे पढ़नी की जरुवत उत्तरा चुका है दूसरा और तीसरा, जब कोई सविधान संचुन विधेक भारत के राष्टपती के समक्ष प्रस्तुत क आजाता है तो भारत के राष्टपती के लिए बाद्ध्यकर है कि वो अपनी अनुमती दे, सविधान संचुन विदेक लोकसभा या राज्यसभा दोनों द्वारा विशेज बहुमत से पारित होना चाहिए, इसके लिए सयुक्त बैठक का कोई प्रावधान 2021 सविधान संचोधन के संबंध में, सविधान संचोधन की प्रक्रिया आर्टीकल 368 में है, सविधान पहला तो होगा ही? सविधान का संचोधन करने संबंधी विदेक को संसत के किसी भी सदन में क्या कहेंगे? दूसरा तो ग्यारेंटेट आर्टिकल 368 की विशिष्ट प्रक्रिया सामान्य विधान पर तमविधाई शक्तिया निहित करती है इस स्पेशल प्रोसीजर इन आर्टिकल 368 वेश कॉंस्टिटिवेंट पावर अपन द ओर्डनरी लेजिसलेचर मतलब उसका अपना एक अलग हैं क्या कहेंगे तीनों ही बातें सही हैं अब आते हैं आज का आखरी पढ़ाओ जिसका नाम है बेसिक इस्ट्रक्चर बुनियादी सरचना कहानी थोड़ी सी समझ लेते हैं ज्यादा कहानी सुन ना देखो सबसे पहले तो हमारी देश की आजादी में किन लोगों ने भाग लिया लगबक सभी ने भई किन लोगों का मतलब मजदूर ने भाग लिया किसानों ने भाग लिया महिलाओं ने भाग लिया गरीब ने भाग लिया अमीर ने भाग लिया सब ने भाग लिया किन उम्मिदों से लिया कि आजादी के बाद हमारी सरकार आएगी और वो हमारे कल्यान के काम करेगी आजादी मिली तो सरकार का दाईत्व अब कल्यान के प्रती बढ़ गया लेकिन जब कल्यान करने के लिए सरकार को सोचना था तो उस समय सबसे ज्यादा संपत्ति जिनके पास थे क्योंकि क्रिशी सबसे महतुपुन पास थे अब सबस्यादा जरूरी है कि हर व्यक्ति जो उम्मीदे लगाए बैठा है उसकी ख्वाहिश पूरी करना तो हमने जमीनदारों से जमीने छीन कर उन्हें उन लोगों तक पहुचाया जयो जमीन के मालिक नहीं थे जिने हम कहते हैं भूमी हीन लोगों तक लेकिन हमार रास्ते में आ रहा था आर्टिकल 31 क्योंकि आर्टिकल 31 में लिखा था संपत्ती का अधिकार कि राज किसी व्यक्ति को बगेर मुआउजे के संपत्ती से हाटा नहीं सकता और जमीनदार को हम मुआउजा देंगे तो फिर ये तो एक तरीके से उन लोगों के साथ अन्याय है जिनको हमने बड़े-बड़े सपने दिखाए थें कि आज ये जमीनदार तुम पे भली शाशन करें कल इसकी जमीने हम छीन कर तुमें लोटा देंगे तो एक तरीके से तो यह गलत हो जाता पर अगर हम उनको मुआउजा न दें तो वो सुप्रीम कोट में जाकर आर्टिकल लिकतीस की दुहाई दे सकते थे तब ऐसी परिस्तिती में जब पहली सरकार ने उस सविधान के अंतरगत काम करना शुरू किया जिसके निर्मान का काम उन्हों नहीं किया था तो उने पता चला कि हमने आर्टिकल 13 में जो बले ही लिख दिया लेकिन हमें तो अपने देश के प्रत्यक नागरी का कल्यान करना है तो उन्होंने आनन फानन में ही प्रथम सम्मिधान संशोधन लेकर आ गए और क्या करा आर्टिकल 31 में ए बी जैसे प्रावधान जोडे और कहा कि यदि जमीनदारों की जमीने चीनी जाएगी तो वह किसी भी प्रकार से मूल अधिकारों का उलंगन माना नहीं जाएगा और इन मामलों के लिए वो किसी नयाले में भी नहीं जा सकते हैं क्योंकि वो हमारे किस भाग में जोडे जाएंगे किस अनुसूची में जोड़े जाएंगे अनुसूची नव में और इसमें ऐसे कानून डाले गए जो भूमी सुधार और लोगों के कल्यान से जुड़े हुए थे जिनको न्यायालय में चैलेंज नहीं किया जा सकता सब कुछ बढ़िया चल रहा था सब ठीक ठाक था लेकिन उस समय अधिकतर लोग जो पढ़े लिखे थे वो जमीनदार के बेटे थे जमीनदार थे और उनकी पढ़ाई किसी और में नहीं कानूनी शिक्षा में हुई थी क्योंकि सबसे बेहतर प्रोफेशन उस समय वकीली माना जाता था तो कई वकील सुप्रीम कोट में चले गए और उनोंने दुआ ही दी कि ठीक है वो भाग अनुसुची नव का हिस्सा है वो हम उसमें कुछ बात नहीं करते बस आप हमें ये स्पष्ट करे महोदाएं क्या आर्टिकल 13 ने आपको यह याद नहीं दिलाया कि संसद ऐ कैसी कोई विधी नहीं बना सकती जो मूल अधिकारों को सीमित करती हो कोई कानून नहीं बना सकती तो यह इतना बड़ा कानून कैसे बन गया तब सुप्रीम कोट ने कहा कि संसद विधी नहीं बना सकती कानून नहीं बना सकती यह पूर्ण रूप से सत्य है लेकिन संसद संशोधन कर सकती है यह मामला था पहला ही शंकरी प्रसाद बनाम भारत राज अब जरा ध्यान से समझना मुझे एक बात बताओ इस समय सुप्रीम कोट का जो नयाधिश है उसको तो यह सपष्ट पता हुए न कि सरकार इतना बड़ा कदम क्यों उठा रही है क्या इसमें सरकार अपने जो मंत्री है उनकी बंगले देना चाती है क्या इस समय सरकार अपने लाभों को बढ़ाने के लिए ऐसे काम कर रही है क्या सरकार उन जमीनों पर सोयम कबजा कर रही है सरकार का लक्ष लोक कल्यान को बेहतर करना है तो सरकार की मन्शा पर तो कोई डाउट ही वो तो एक बेहतर कर्तव्य की पुर्ती करने का काम कर रही है दूसरी बड़ी बात इस समय निर्णय लेने वाला व्यक्ति कोई साधारन नहीं जवाहर लाल नेहरू है जिन्होंने देश की आजादी, सविधान के निर्मान और न जाने भारत निर्मान में कहां कहां महतुपुर्न भूमी का निभाई. क्या आप ये उम्मीद करते हैं कि जज जैसा व्यक्ति जो एक परिक्षा के साथ साथ सुप्रीम कोट का भली नया दिश हो, क्या उनका जो व् जैसे व्यक्तित्व के सामने बहुत महतुपुर्न होगा. यहां पर व्यक्तित्व वर्ड इसले मैं कह रहा हूँ, क्योंकि उस समय जुडिश्री अपने आपको संसदिय व्यवस्ता के रूप में मान चुकी थी. उने लगता था कि हम पारलियामेंटरी सिस्टम है बृतेन क और बृतेन में जुडिश्री इतनी शक्तिशाली नहीं है, तो उने शुरुवाती तोर पर तो वही पारलियामेंटरी पद्धती का पालन करना था. इसलिए उन्होंने सरकार के निर्नय का समर्थन किया और अनुसुची नव के कानूनों को कहा कि हम उस कानून को देखेंग और उस कानून के विशय में जो चैलेंजेस आएंगे, हम उसकी सुनवाई भी नहीं करेंगे. उसका कारन बड़ा सिंपल है कि सरकार की मन्शा पर किसी को शक नहीं है. अब धीमे धीमे राज्य सरकारों ने भी ये कदम उठाए, क्योंकि भूमी राज्य का विशय है, तो य यह मामले और भी बढ़ते गए और राज्य सरकारों ने कई प्रकार से जमीनदारों की जमीनों को छीना, जिसे कहेंगे हद बंदी कानून लागू किये. हद बंदी के तहत एक सीमा से ज्यादा अगर जमीन है, तो वो जमीन जरकार के पास आ जाएगी. जिसमें बंगाल और केरल की वामपन्थी सरकार, खास करके केरल की पहली वामपन्थी सरकार 1955 में बनी, तो उसने तो बहुत कठोड़ता के साथ इन कानूनों को लागू करवाया. और बढ़िया से समान रूप से भूमी का वित्रन शुरू हुआ. ऐसा एक और मामला राजस्थान के राज्य में ह हुआ और वहां पर एक व्यक्ति सजन सिंग पुन्ह दर्वाजा खटकटा है और उन्होंने कहां क्या महोदय आप मेरे संपत्ति के अधिकार की रक्षा करेंगे या नहीं उन्होंने कहां कि नहीं क्योंकि मुझे सरकार पूरा भरोसा है. यह बात चल रही हैं उन्नीस सो मतल युद्ध के बाद जवालार नहरू को एक बहुत बड़ा जटका लगा उसके बाद वह ज्यादा राजनिती में ध्यान देते हुए उन्हें अपनी गल्ती का पस्ताव और कहते हैं कि उसी दवरान फिर उनकी मृत्य। फिर आये थे लाल बहादूर शास्त्री अच्छे नि युद्ध हुआ हम एक तरफा उसमें जमीन प्राप्त कर चुके थे लाहोर तक पहुच गए थे लेकिन वहां ताशकंद में एक तरीके से शांती समझोता और लाल बहादूर शास्त्री ने जीती वी सारी जग उन्हें दे दी यहां यह आलोचना हुई कि समय सौधेबाजी हो सकती थी और पाकिस्तान उक्यूपाइट कश्मीर पर सीधी खुलकर बात होती कि आप उसको छोड़े और हम आपका जीता हुआ हिस्सा लोटा देंगे लेकिन कहा जाता है कि जैसी खबर आई तो पूरे देश की मेडिया और कई लोगों ने नकरात्मक बाते फैलाना शु हमारे देश के अधिकतर राजनेताओं ने इंद्रा गांधी को कहा कि अब आप ही देश की सबसे बड़ी नेता हो गई तो इंद्रा गांधी के जैसे ही समर्थन में कुछ आए तो कुछ विरोध में भी आ गए थे यहां से कॉंग्रेस में थोड़ा बहुत फूट शुरू ह अब यहां पर क्या कहानी शुरू होती है कि अब सत्ता की प्राप्ती के लिए शेत्रिय दल भी अपने-पनी मांगों को उठाने लगे और कई तरीके से भावनात्मक रूप से लोगों को दूसरे शेत्र के प्रती भढ़काने लगे और कई बार ऐसे कानून पारित करने यह था पर सुप्रीम कोट से बचने के लिए उन कानूनों को राज्य सरकार कि स्थेले में डाल देती थी अनुसुची 9 शुडूल 9 में ऐसी चीजे जब सामने आई तब सुप्रीम कोट को पुन याद आया कि सविधान के रक्षा की जिम्मेदारी उसी की है अगर संसद और सविधान सभाए ऐसे ही कानून पारित करके उससे बचती रहेगी तो इस्ततिया ठीक नहीं होगी इसलिए 1967 में जब मामला पूचा गोलकनात बनाम पंजाब राज्य का तो यहाँ पर अब सुप्रीम कोट सच में सविधान की रक्षा के रूप में खड़े होते हैं और कह द अधिकारों में संशोधन के माध्यम से भी परिवर्तन और सीमित नहीं किया जा सकता इस निर्णय ने सारी पुरानी कहानिया पलट डाली और वो सारी कहानिया कोई साधारन नहीं सत्रा वडशों की कहानिया हैं सारे जमीनदार उनके बेटे सब इस खबर से खुश हो गए औ और उन्हें लगा कि अब तो हमारी जमीने हमें फिर से मिलेगी अब यहां न्याय पाली का दोहरे संकट में एक तरपो सविधान की रक्षा करने के लिए कदम उठा रही हैं लेकिन वो यह जानती है कि इससे लोग कल्यान भी प्रभावित हो जाएगा जो बेहतर काम जमीन क के बटवारे का हो चुका हैं वो सारे विवात खड़े हो जाएंगे अब ऐसी परिस्तिती में जब संसद को गोलगनात के मामले में करारा जवाब मिला तो संसद ने इसकी प्रतिक्रिया में सविधान में अब वो संशोधन कर दिये जिसमें खुले तोर पर न्याय पालिका क को चेलेंज था कि हम तो कुछ भी करेंगे तुमसे जो होता है कर लो जिसमें सविधान संशोधन 25 सविधान संशोधन 24 पारित होता है अब चोबिस 25 में तो इन्होंने लिखवा दिया कि DPSP को लागू करने के लिए हम जो भी संशोधन करेंगे न्याय पालिका उसको चेलेंज ले ही नहीं सकती मतलब इधर न्याय पालिका की शक्ती को संसद कम कर रही हैं और उधर न्याय पालिका सविधान की रक्षा के लिए निर्नय पे निर्नय दे रही है इसी दोरान एक बड़ा सा मामला सामने आता है जो केरल राज्य का है, केरल राज्य में एक मठ जिसके मठाधीश थे केशवानन भारती, केशवानन भारती नाम छोटा है, उनका वास्तविक नाम बहुत ही बड़ा है हम देखेंगे, पर ये मठ शेव संप्रदाय का है भगवा शिव की उपासना का था और केरल के उन्हें एक तरीके से शंकराचारी की उपाधी दी जाती थी, केरल की वामपंथी सरकार ने मंदिर की पूरी जमीन अपने कबजे में ले ली थी और इसी उद्देश्य से की वो भूमी हिनों को बाटी जाएगी, पहले वह केरल के हाई को जाते हैं, जहां वो हार जाते हैं, फिर इससे बात से नाराज होकर अब वो वापिस अरजी कहां दायर करते हैं, कहां जाता इसके पीछे केश्वानन भारती का दिमाग कम, लेकिन एक बहुत बड़े वकील का नाम, पाल की वाला, ये वैसे वकील थे जो कई बार सरकारों को भी चैलेंज कर देते थे, कि आप कुछ सही नहीं कर रहे हैं, अब ऐसी परिस्तिती में ये मामला जब सुप्रीम कोट पहुचा, तो रियालिटी में सुप्रीम कोट इस मामले के माध्यम से, एक मध्य का रास्ता चाहती है, समझ लेना, पहला पंच गोलकनात में सुप्रीम कोट ने संसद पे मारा, कहा कि तुम संशोधन, पर चोबिस पच्चिस के माध्यम से संशद ने दावा कर दिया, कि मैं संशोधन नहीं, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, यहां तक कि मेरे संशोधन पर तुम प्रतिबंद क्या, उसको पुनर अउलोकन करने की ताकत भी नहीं आते भी लिख दी, अब ऐसी परिस्तिती में पलडा था सुप्रीम कोट के पास, कि अब सुप्रीम कोट क्या करेगा, तब सुप्रीम कोट ने बहुत अच्छा मध्य का रास्ता अपनाया, पल भर के लिए तो महसूस कराया, कि संसद तुम जीते, मैं हारा, लेकिन एक ऐसा डाला, जिस ट्विस्ट का परिनाम आज तक संसद को जेलना पड़ रहा है, अब उन्होंने क्या माना, केश्वानन भारती मामले में, केश्वानन भारती यहां हारते है, उनकी जमीन उन्हें मिलती नहीं है, पर हार के भी नाम कर जाते हैं, ऐसा पहला जीवन तुधारन है, केश्वानन भारती, यहां पर सुप्रिम कोट कहती है, कि हम मानते हैं, कि संसद की शक्ति, संशोधन की बहुत ही अत्याधिक है, असिमित नहीं है, अत्याधिक है, और वह सविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, लेकिन बेसिक इस्ट्रक्चर, जिसे हिंदी में कहेंगे मूल धाचा वह संशोधित नहीं होना चाहिए, वकील ने पूछ लिया, महोदय ठीक है, मूल धाचा क्या, सुप्रिम कोट ने कहा, समय समय पर हमारे पाद जो माम ले आएंगे, उनके आधार पर हम आपको बताते जाएंगे, कि क्या क्या बेसिक इस्ट्रक्चर होगा, तो आज की परिभाशा ये है, कि संसत सविधान के किसी भी हिस्से में संशोधन कर सकती है, लेकिन मूल धाचे में संशोधन, मूल धाचा क्या है, हमें नहीं पता है, किसे पता है, भविश्य को पता है, कि मूल धाचा क्या क्या होगा, यही मोल धाचे का संक जो कंसेब्ट है इसने भारत में उचित प्रक्रिया की स्थापना की, इसी ने भारत में सविधान की रक्षा की, इसीने भारत में ये किलियर करवाया कि भले हम पारलियमेंटरी सिष्टम के तहत हैं, लेकिन हमारी सरकार एक सवेधानिक सरकार है, सीमित सरकार है, जिसकी सीमाय सवेधान के अंतरगत नीहित है, इस निर्णय ने बहुत दूरगामी परिनाम हमारे देश के न्याय विवस्ता में भी और पूरे शाशन विवस्ता में भी उत्पन किये, तो संग्शिप में देखते हैं मूल धाचा और न्याईक पुंद्राव लोकर जगडा शुरूवा 13 और 368 का कि क्या 13 को संशोधित करने की अनुमती नहीं देता 13 के अरकॉर्डिंग पर क्या 368 के अरकॉर्डिंग संभव है या नहीं तो सबसे पहला मामला था शंकरी प्रसाद बनाम भारत सरकार 1951 सुप राजस्थान मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है गोलकनाद बनाम पंजाब राज्य में मूल अधिकारों में संशोधन नहीं केश्वानन भारती बनाम केलर राज्य में मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है लेकिन मूल धाचे में परिवर्तन नहीं और मिनर्वा मील्स में पहला मूल धाचा बहुत क्लियर लीग बता दिया न्याईक पुन्राव लोकन में संशोधन अब वह एक basic structure का भाग है वामन राव बनाम 1981 में फिर सवाल ये हुआ कि अगर न्याईक पुन्राव लोकन basic structure है तो क्या आप नवी अनुसूची का न्याईक पुनरावलोकन कर सकते हैं तो सुप्रिम कोट ने का जी हाँ लेकिन क्योंकि 24 अप्रेल से पहले मूल धाचा जैसा कोई विचार थाई नहीं तो उनका तो हम नहीं करेंगे लेकिन 24 अप्रेल 1973 के बाद केंद्र या राज्य सरकार कोई भी यदी कोई कानून नव्यनु सुची में डाल भी देती हैं तो भी हम उसका पुनरावलोकन कर सकते हैं मतलब अब हमारा सुप्रिम कोट भी पूरे सविधान के किसी भी प्रावधान के संशोधन का पुनरावलोकन कर सकती है उधर भी ताकत दे दी कि तुम भी कुछ भी बदलो और इधर भी ताकत लेली मैं भी कुछ भी चेक कर सकता हूँ सविधान की सर्वोच्चता, पंथ निर्पेक्षता, न्याइक समिक्षा, पार्लियामेंटरी सिस्टम, विधी का शाषन, आर्टिकल इक्कीस, शक्तियों का विभाजन, सविधान का संगिय सोरूप, गंतंत्र और लोकतंत्र, स्वतंत्र न्यायपाली का अभी तक घोषित किय विखेएग गये बेसिक 该 क्रूप्चर, मुझे बताओ बच्क्या गया? पंद्या पंथा, निर्पट्ट्स थार्ट्ट्स रिवडियाई ना? अर्ट्कल 21 कोई सादरनार्ट्स थोड़ी है, सब आगया उसमें, तो कहां कि यह सब कुछ क्या है? बेसिक structure है और इसी के साथ basic structure वाली ये बात यहां पर समाप्त होती है अब हम जो बातचित करने जा रहे हैं आपात का लिन उपबंद हमारे देश में 352, 356 और 360 वैसे तो पूरी 352 से 360 तक के सारे article हैं लेकिन ये तीन emergencies हैं जिसमें 352 को राष्टी आपातकाल, 356 को राष्टवती शाषन और 360 को वित्ती आपातकाल कहां जाता है फिर हम पढ़ेंगे parliamentary system और presidential system क्या होता है यह हम already cover कर चुके है के terminology में federal system क्या होते है, unitary system क्या होते है सारी बाते हैं तो यह हम नहीं करेंगे फिर center और state के दो या तीन relation कहें भाग 11 है भाग 11 में विधाई और प्रशाष्णिक संबंध है और भाग 12 में वित्तिय संबंध का वर्णन दिया गया है फिर केंद्र और राज्य की कारेपाली का जिसमें सबसे पहला पद हम पढ़ेंगे राश्टपती प्रधान मंत्री उप्राश्टपती प्रधान प्रकार के विधेयक फिर हम बातचीत करेंगे न्याय पाली का जुडिश्री फिर इस्थानिय निकाय मतलब पंचायत और नगर निगम constitutional और non-constitutional commissions सविधान के प्रमुक प्रावधान मतलब जितने भी articles है फिर सविधान के प्रमुक संशोधन Supreme Court के महतुपुर्ण निर्नाय और इस बार का कुछ प्लानिंग ये है कि कुछ current affair जो भी बिल आये हुए हैं इस बार उन पर भी हम चर्चाय कर लेंगे तो सबसे पहली शुरुवात करते हैं आपात कालिन उपबंद कहां से लिए गए हैं वैसे तो 1935 के अधिनियम में थे लेकिन इसमें जो आपात कालिन उपबंदों में मूल अधिकार समाप्त होते हैं वो जर्मनी से लिए गए हैं तो मोटे तोर पर अगर कहा जाता है जन्रली अधिक्तर प्रावधान जर्मनी के सविधान से ज्यादा प्रेरित है लेकिन जो राश्टी आपात काल है वो 1935 के अधिनियम में भी वड़नीत है तो जर्मनी के सविधान से घ्रहन आर्टिकल 352 से 360 कौन से भाग में है ये है भाग 18 तो भाग पर एक बार फिर वापिस आते हैं भाग 1 में क्या था संग और उसका शेत्र भाग 1 में संग और उसका शेत्र है भाग 2 में सिटिजन्शिप ना गरीकता भाग 3 में फंडामेंटल राइट्स भाग 4 में भाग 4 ए fundamental duties भाग 20 में constitutional amendment भाग 18 में emergency provision भाग 11 में केंद्रो राज्य के बीच विधाई और प्रशाश्निक संबन भाग 12 केंद्रो राज्य के बीच के वित्तिय संबन तो अभी तक हम जिनको पढ़ चुके हैं वो यहां तक के भाग हो चुके हैं आज हम शुरुवात कर रहे हैं पहले भाग 18 के भाग 18 में तीन आर्टिकल बड़े important है 352, 356, 360 360 को ऐसे याद रखना कि उसमें आता है 0 और 0 financial को रिप्रेजेंट करता हैं सरकार के पास कुछ बचा ही नहीं तो सरकार ने financial emergency declare कर दी तो 360 में कोई दिक्कत नहीं आएगी अब 352 और 356 में तो पहले आएगा राष्ट फिर आएगा राज्ज पर राज्ज के आपातकाल कूरियल में क्या कहां जाएगा या तो सवेधानिक या राष्टपती शाशन राष्टी आपात जो शब्द है वो केवल किसमें यूज किया जाएगा 352 में ये बात ध्यान देंगे 352 का मतलब पूरे देश में आपातकाल लगना नहीं है पूरे देश में भी लग सकता है और देश के कुछ हिस्से में भी लग सकता है लेकिन नाम वही रखा जाएगा राष्टिय आपात काल पर अगर किसी particular राज्य में लगाया जा रहा है तो वो कहलाता है 356 राज्य का लगने का मतलब होता है कि उसकी जो चुनीवी सरकार है जो मंत्री परिशद है उसको बर्खास्त कर दिया जाता है क्या मंत्री परिशद बर्खास होने से विधान परिश शाषन के दोरान ये डिक्लियर किया जाए कि अपुना चुनाओ होंगे तो याद रखेंगे कि राष्टपती शाषन अगर किसी राज्य में लगा तो उसका जो कार्य पाली का है वो शुन्य हो गया बाकी अभी विधाई का और वहां का हाई कोट सब बढ़िया से काम कर रहे ह तो आईए शुरुवात करते हैं सबसे पहले 352 की 352 को जनरली कहा जाएगा नेशनल इमर्जंसी तीन आधारों पर लगती है युद्ध बहारी आक्रमन अब दोनों में अंतर क्या है युद्ध और बहारी आक्रमन में जैसे युद्ध का अभीप्रा ये होता है जैसे मान ल 11 का हुआ क्या वो युद्ध था क्या वे तो एक आतंगवादी हमला था तो कोई ऐसा बड़ा आतंगवादी हमला हो जिसके कारण देश की सुरक्षा देश में हो सकता है कि लौएन ओर्डर की विवस्ता परेशान करे तो ऐसी सिच्वेशन में इसको माना जाएगा बहारी और पहले एक शब्द था उसमें आंतरिक विद्रो जो 44 सविधान संशोधन में समाप्त कर दिया क्योंकि जो इंद्रा गांधी जी ने आपात काल तीसरा देश में लगाया था उसका कारण दिया था आंतरिक अशान्ती अब आंतरिक अशान्ती तो हर समय होती ही रहती अगर देखा जाये तो तो इस प्रावधान को समाप्त किया गया और उसकी जगा लिखा गया सशस्त्र विद्रो इसका मतलब देश के लोग हतियार लेकर सरकार के खिलाप या लॉयन ओर्डर के खिलाप बड़ी मात्रा में बड़ी संक्या में ऐसा खदम उठा है तो तीन आधारो की जग सशस्त्र विद्रो शब्द को लेकर आया आपातकाल की घोष्णा जब हमारे देश में पहले तीनों आपातकाल लगे तो समय आपातकाल की घोष्णा प्रधान मंत्री सला दे देता था राष्टपती को और राष्टपती आपातकाल लगा देता था लेकिन पहली बा आरतिय सविधान में मंत्री मंडल शब्द 352 वे आर्टिकल में ही हैं, मंत्री मंडल मतलब कैबिनेट, कैबिनेट मतलब एटलिस चार या पांच जो मंत्री बड़े महतोपुर्ण होते हैं, उनकी लिखित सिपारिश के बाद ही आपातकाल लग सकता हैं, तो पहले प्रधान मं इत नहीं थे, तो दो नहीं चीजे और जोड़ी इन्होंने, मंत्री मंडल शब्द जोड़ा और कैसी एक रिकमेंडेशन, रिटन रिकमेंडेशन की बात कहीं, पहले संसद को दो महिने का टाइम दिया जाता था, अब कहां हैं, कि आपातकाल जैसे ही लगे, तो आप संसद क सत्र बुलाएंगे और संसद की भी अनुमती मिलनी चाहिए, अनुमती का मतलब संसद में उस बात की स्विकृती होनी चाहिए, और कितने के महिने के अंदर, एक महिने के अंदर विशेश बहुमत से आपातकाल की घोशना का समर्थन करने की आवश्यक्ता, एक बार में आप पूरा प्रोविजन फॉलो करना पड़ेगा ऐसे आप कितनी बार लगा सकते हैं कितनी भी बार लेकिन हर बार शे महिने से ज्यादा का नहीं होगा आपको पुनव से पारित करवाना पड़ेगा ही राज्य की कारेपाली का शक्तिया मतलब राश्टियापात का लग गया मानलो पूरे देश में तो जिन शेत्रों में ये लगा हैं वहां कि सभी राज्य की कारेपाली का पूरी तरह से केंद्र के हाथ में वास्तविक रूप में अब हम यहां संग नहीं रहें इस आपातकाल के लगने के बाद हम एक तरीके से युनिट्री सिस्टम में बदल जाएंगे एक ही सरकार होगी और वही पूरे देश में निड़ने लेगी यहां तक कि राज्य सूची के विशय पर संसत को कानून बनाने की शक्ति प्राप्त होगी केंद्र तथा राज्यों के वित्तिय संबंद भी समाप क्योंकि जब राज्य की प्रशाचनी की काई केंद्र के एक साल के लिए आर्टीकल उन्निस में दिये गए मूल अधिकार स्वतनिलंबित होंगे अगर ये बाय या युद्ध की परिस्तितिया हो पर बीस और इकिस तो कभी भी निलंबित नहीं होगा अर्टीसवा सविदान संचोधन में लिबोला गया था 1975 में ऐसा किया था कि न्याइक समिक्षा के दाइरे से बाहर कर दिया गया लेकिन अब ये खत्म हो गया 44 वे सविदान संचोधन में फाइनली लिखा गया है कि आपात काल न्याइक समिक्षा के दाइरे में है वैसे अगर वो 44 में नहीं भी लिखते हैं तो भी वह बेसिक स्ट्रक्चर है और मानिय सुप्रीम कोट ने कह दिया है कि मैं किसी भी चीज की न्याइक समिक्षा कर सकती यदि वह अतार्किक है तो राष्टपती के द्वारा क्याबिनेट की लिखित सिपारिश के आधार पर राष्टी आपातकाल की घोशना और आंतरी गड़बडी की जगह पर शब्द जोडा गया सशस्त्र विद्रोह मतलब इंटर्नल डिस्ट्रिबेंस की जगह आम रिबेल जोड़ा गया अभी तक कितनी बार आपातकाल लग चुका है तीन देगो यह जो आपातकाल था इस पर ज्यादा विरोध हुआ है उसका कारण है क्योंकि उस समय लगाने की जरूवत नहीं थी केवल अपनी राजनितिक शक्ती को बनाए रखने के लिए सरकार ने अपनी शक जानक हमला कर दिया था दूसरा 1971 बंगलादेश की जो आजादी की बात्चित शुरूवी थी और फिर 1975 में कोई जरूवत नहीं थी लेकिन शुरू किया गया तो राश्टी आपातकाल अभी तक देश में और तीनों ही कोन सी सरकारों ने लगाया हैं कॉंग्रेस सरकार ने इ किसने दिखाए हैं कॉंग्रेस ने आर्टिकल 352 सविधान का एक मात्र आर्टिकल है जहां पर वर्ड यूच किया गया है काबिनेट बाकी सभी जगह पर हमारे सविधान में कोन सा वर्ड आता हैं काउंसील मंत्री परिशत मंत्री परिशत बहुत बड़ा शब्द हैं हम मंत आर्टिकल 356 356 का प्रचलित नाम है राष्टपती शाषन और तीनो आपातकालों में सबसे ज्यादा यूद हुआ आपातकाल राष्टपती शाषन एक-एक राज्यों में 11-11-12-12-12 यूद्स किया गया ऐसा कौन सा आपातकाल जो आज तक नहीं लगा पाइनेंचल इमर्जन्सी लेकिन सबसे ज्यादा लगाया गया है 356 तीन बार लगाये 352 यदि राष्टपती को महसूस हो या राज्यपाल की रिपोर्ट के माध्यम से लगे कि किसी राज्य में सवेधानिक तंत्र विफल हो गया है तो सवेधानिक आपात का लागू किया जा सकता है अब राष्टपती को महसूस हो तो हमारा देश एक पार्लियामेंटरी सिस्टम है राष्टपती को जो महसूस हो रहा है वो तुने तभी महसूस होगा जब मंत्री परिशद उन्हें महसूस कराएगा तो याद रखेंगे राष्टपती को महसूस होने का मतलब द राष्टपती अटलवियारिवाजपई के माध्यम से ही हुआ उनीकी जित थी लेकिन जब राष्टपती को सला दी गई कि बिहार में आप राष्टपती शाषन लगा दीजे तो कलाम सहाब अपने दयतुव को समझते वो यह नहीं सोचते हैं कि मुझे किस ने बनाया उन्हों पुनर्विचार करके वापिस उटाया नहीं तो यह अच्छी चीज होती है यह माना जाता है दोनों यह अंडस्टेंडेबल हैं दोनों यह एक दूसरे के बात को समझ लेते हैं हाँ बस वही रहा कि उनके इस निरिनय के कारण यह किलियर हो गया कि यह राष्टपती तारकी और विवेक शील शक्तियों का उपियोग करना जानता है डिस्क्रेशनरी पावर को उपियोग करना जानता है इसलिए दूसरा कार्यकाल में जब उन्हें सपोर्ट सभी का था तब कॉंग्रेस समझ चुकी थी कि महोदय भले ही बहुत अच्छे हैं लेकिन डिस्क्रेशनरी पावर के कारण हमें तकलीप आ सकती है तो कहां कि हम अपने पहले राष्टपती को ही ये सम्मान देना चाहते हैं कि वह दो बार का रिकॉर्ड अपने नाम पर कायम रखे तो राजनिती में कई आर्ग्यूमेंट ये जाते हैं सवेधानिक आपात काल की घोशना को दो महीने के अंदर संसत के अनुमती के आवश्चकता ये अन्यता वो खत्म हो जाता हैं सवेधानिक आपात के दोरान राज्य सूची के विशय जब राज्य की कार्यपाली का ही नहीं रही तो सारे निर्णई ले जाएंगे किसके द्वारा केंद्र के द्वारा एक तरीके से ऐसे हो जा जाएं संसत के अनुमती मिलने पर सवेधानिक आपात काल छे महिने तक अलागु रहे गा राष्टपती शाषन किन शक्तियों में लगाया किन परिस्थितियों में लगाया जा सकता है पहला तो लिखा हुआ है सवेधानिक तंत्र विफल हो जाएं अब देखो सवेध अगर आपको यादो, तो पश्रिम बंगाल में चुनाव थे, CBI वहां के मंत्री पर कारवाई करने के लिए गई, और वहां के सरकार ने CBI कोई गिरपतार करा दिया, तो ये तो पूरी तरह से सवेदानिक तंत्रवीपल हो गया, तो वहां रास्टपती शाषन क्यों नहीं कर रहे हैं, आप ने चुन कर हमें भेजा और हमें बरकास किया गया के वल इसलिए क्योंकि वह घैर तरीके से हमारे इसमें कारवाही कर रहे थे, तो कही बार चीजे हो जाती है, बट सवेदानिक तंत्र पूरी तरह विफल होने की कोई डिफेइन या क्लियर बात्चित नही सके, विधान सबा मुख्यमंत्री का चुनाव नहीं कर पा रही है, सबसे बड़ी पार्टी सरकार बनाने से इनकार कर दे, मतलब बहुमत पूरा मिल गया, लेकिन उसने का मुझे नहीं बना रही सरकार, सत्तारूर गडबंदन तूड जाए और सरकार बहुमत खोदे, तो ज शब्द पर गौर करेंगे, परिनाम आवश्यक, आवश्यक का मतलब हो सकता है, लेकिन जरूरी नहीं कि ऐसा होगा ही, क्या पंचायतों पर कोई प्रभाव पढ़ता है, क्या राज्य के आपातकाल में पंचायतों का तो कोई लेना देना, पर वो पूछ रहे कि क्या आवश शक नहीं है, मंत्री परिशत का हटाया जाना तो ग्यारेंटेड, मतलब दूसरा तो नहीं में नहीं आएगा, तो दो वाला पहटा दीजे, तो हम कहेंगे आंसर आएगा पहला और तीसरा, मतलब जब भी आपातकाल लगता है, तो मंत्री परिशत तो बरखास तो हो जाता है लेकिन इस्थानिय प्रशाशन पर तो कोई प्रभावी नहीं पड़ेगा और विधान सबा भंग हो सकती है आवश्यक नहीं है आने वाले समय में जैसे जैसे चीजे बढ़ेगी फिर हैं 44 वा सविधान संचोदन 1978 356 के तत राष्टपती शाशन पहले कितना था तीन वर्ष की सीमा ये खतम कर दी गई ये प्रावधान किया गया बलकी कि किसी भी जगह पर राज्य में राष्टपती अधिक्तम एक वर्ष तक के लिए शाशन लागू रखेगा और किसी भी परिस्तिती में तीन वर्ष के बाद राष्टपती शाशन लागू नहीं किया जाएगा हाँ हो सकता है तीन वर्ष के बाद भी यदि ये दो शर्ते पूरी हो 352 के अंतरगत आपातकाल लगे एंड निर्वाचन आयोग चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन ये कह दे हैं कि व परिस्तिती में तीन वर्ष से अधिक राष्ट के राज्य के पूरे के पूरे कार्यों को केंद्र सरकार कर सकती है एक बहुत बड़ी बात यहां पर सबसे बुरा दुरूपयोग इसी आर्टिकल का हुआ है जब कोई सरकार खास करके केंद्र की बड़ी पार्टी किसी राज में अपना बहुमत प्राप्त नहीं कर पाती थी यह उस दौर की मैं बात कर रहा हूँ जब उस राज्य में रिजिनल पार्टिया उभर कर सरकारे बनाने लगी तो केंद्र में बैठी हुई कई बड़ी पार्टिया जैसे कॉंग्रेस उसको लगता था कि मैं हार कैसे गई त तो हार पचाना मुश्किल होता था तो वो क्या कर देती थी राष्टपती शाषन फिर जैसे आउधी खतम हुई फिर से राष्टपती शाषन न जाने किसी राज्य की चुनीवी सरकार को इस राष्टपती शाषन ने कितनी बार तकलीप दी पर हमारे लिए अच्छी बात ह आज हमारे देश में मेचुरिटी इतनी अच्छी है कि कई बार राज्य सरकारे विरोध करती हैं लेकिन अब पिछले कई वर्षों में राष्टपती शाषन जैसी बाते सुनने को नहीं मिली ये दिखाता है कि हमारा लोकतंत्र क्या हुआ परिपक वो हुआ कभी भी मेंस में लिखने का प्रमान ढूणना हो कि हमारी डेमोक्रेसी मेचुर हुई है क्या प्रमान है हमारे पास तो एक बहुत अच्छा प्रमान है 356 का दुरूपयोग न केवल समाप्त हुआ बलकि पिछले कई वर्षों में इसके उपयोग की संभावनाएं अब न्यून प्रमान होती जा रही है यह अच्छी खबर है कि अब जन्रली सीनियर जूनियर को यह धमका निराय कि मैं जब चाहू तुम्हें हटा दूगा एसार बोम्मई बनाम भारत संग का मामला है न्यायले द्वारा किसी भी प्रकार के आपात काल की स्तमिक्षा आपात काल अगर अतार्किक और संकिर्न राजनितिक आधारों पर मनमाने तरीके से हो तो न्यायले उस आपात काली मर्जंसी को खत्म कर देगा केंद्र द्वारा भंग राज्यमंत्री परिशत को भी न्यायले पुन बहाल कर देगा एक और बड़ी बात एक सवाल आता है कई बार क्या न्यायले की सक्रियता ने बहुत सारी चीजे नकारात्मक की तो सकारात्मक क्या किया ये कदम आज केंद्र सरकार को एक दर है कि यदि मैंने मनमाने तरीके से किसी भी चीज का उप्योग किया तो कोई न कोई बैठा है जो मेरी इस मनमानी को रोकने की ताकत रखता है तो इस न्यायले सक्रियता ने एक फाइदा तो दिला दिया कि अब केंद्र सरकार मनमाने तरीके से अपनी बातों को लागू नहीं कर सकती भारत में अब तक विभिन राज्यों में सव से ज्यादा बार राष्टपती शाशन लग चुका है इस फैक्ट को चेक कर ले न लेकिन बारा बार लग चुका है अभी तक किसी एक राज्य में मेक्सिमम बात और अंतिम है आर्टिकल 360 जिसे कहते हैं वित्तिय आपातकाल लगा तो अभी है नहीं इसलिए जो बाते हैं वो केवल सिध्धान्तिक है क्योंकि वित्तिय आपातकाल में ओर क्या होगा ये तो लागू होने के बाद पता चलेगा पर अभी जो किताबों में वर्दन है उसके अकॉर्डिंग केवल इतना कहा गया है कि केंद्र और राज्य के वित्तिय संबन खतम पूरी वित्तिय ताकत केंद्र सरकार के पास उसके बाद एक बड़ा सवाल है कि जो कर्मचारी है उनके वित्तन पर कितना प्रभाव पड़ेगा या बाकी लोगों के वित्तन पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका कोई स्पर्ष्ट विवरन भी नहीं है वित्तिय आपातकार केंद्र और राज्य के बीच वित्तिय संबन निलंबित केंद्र को वित्त संबन्दी प्रभावी और पूरी तरह से एक पक्षी है सार्वजनिक पदपरासिन किसी भी कर्मचारी आधिकारी के वेतन में खटोती न्याया लें सहित अभी तक भारत में एक बार भी वित्तिय आपातकार लागू नहीं है पर जब होगा तो रियालिटी में इसके ओर भी परिनाम सामने आएंगे तो अगर हम बातचित करें तो इमर्जन्सी में 3, 352, 356, 360 सबसे ज्यादा सबसे कम या हुई नहीं याद रखेंगे कि राष्टिय आपातकाल पूरे देश के साथ साथ देश के किसी एक भाग में भी लगाया जा सकता है बतलब ऐसा नहीं है कि पूरे देश में एक साथ लागू होगा अब हम बातचित करने जा रहे हैं पारलियामेंटर और प्रेसिडेंशल सिस्टम संसदी और अध्याशात्मक शाशन प्रनाली की दोनों बहुत अलग हैं देखो आपसा जो है वो एक विशेश आम फोर्स राइट या अधिकार है जो हमारे देश के सैनिक या पैरा मिलिटरी फोर्स को प्राप्त होता है कि वह अपनी सुरक्षा के लिए और उस शेत्र में अपनी सक्रियता को बनाए रखने के लिए कुछ अधिकार आवश्चक्ता से ज्यादा प्राप्त कर सकती है जैसे इसका एक उधारन समझे आपसा के तहत मान लोग की कही चार लोग खड़े हैं तो सेना बिना उन्हें चेतावनी दिये उन पर गोली चला सकती है दूसरा जहां आपसा लगा हुआ हैं वहां सेना बिना किसी वारंड के भी धर की जाच कड सकती है और इस दौरान यदि सेना के द्वारा कोई गलत कदम उठा भी लिया जाए जैसे किसी बेगुना को मार दिया जाए तो उस पर उनकोई कारवाई भी ये विशेष शेत्रों में लागू किया गया है केवल और केवल उसके इंटर्नल लौ को या इंटर्नल स्तती को कंट्रोल करने के लिए निश्शिती ये सुधरना चाहिए और समय के साथ बदलना चाहिए लेकिन राष्टपती शाषन और आफसा का कोई रिलेशन नहीं है अब आते हैं पारलियम इंटरी सिस्टम पर तो आएए थोड़ी सी एक कहानी पूना समझिए और इस सिस्टम को समझने के लिए मेरी बात पर गौर करिएगा मान लेते एक कॉलोनी है जिसका नाम है ABC इस कॉलोनी में 5000 लोग रहते हैं अब इस कॉलोनी में बहुत सारे मुड्दे है कॉलोनी की साप सपाई कॉलोनी की सुरक्षा रात के समय गाड होने चाहिए कॉलोनी में कार्यक्रम जो होते हैं उसका फंक्षन का मेनेजमेंट और भी कई सारी चीजे वो चाहते हैं सुबह पानी कब आएगा, शाम में पानी कब आएगा, सारी बाते, तो उस कॉलोनी के 5000 लोगों ने तह किया, कि हम 100 लोगों की एक टीम बनाते हैं, जो ये डिसाइट करेगी कि क्या नियम होने चाहिए, साप सपाई के नियम क्या होंगे, सारी बाते दोनों कॉलोनी में हुई, तो ABC वालों ने क्या किया, कि 100 लोग अपनी कॉलोनी के चुने, और कहा कि आप क्या बनाएंगे, रूल्स बनाएंगे, इनको नाम दिया गया कि आप नियम बनाएंगे, इन्होंने भी 100 लोगों की एक टीम बनाई और उनका भी काम क्या था, कॉलोनी के लिए रूल्स बनाना अब देखो कॉलोनी में रूल बनना एक बात है लेकिन उस रूल को सभी तक पहुचाना सभी को अउगत कराना कोई उसका उलंगन करे तो उसे पैनल्टी लगाना उसे सूचित करना कि भई तुमने रूल का क्या किया है उलंगन किया है कारेक्रम के बारे में सारी जो है तो लोगों ने तो नियम बना दिये पर वहां पर कारेक्रम जब होगा तो मंडब कोन लगाएगा आखरी का खंबा कोन उखाड़ेगा और फिर पूरी शांती विवस्ता कोन बना के रखेगा ये काम के भी तो कोई व्यक्ति रहने चाहिए तो कॉलोनी ABC ने कहा कि ऐसा करत हैं हमने नियम बनाए हैं हमें पता हैं कि नियम कैसे हैं तो हमारे में से ही 10 लोग इस काम की पूरी जिम्मेदारी ले लेंगे मतलब 100 लोग नियम बनाएंगे और उन 100 में से कोई 10 लोग चुन लिये गए जो उन नियमों को लागू करेंगे कॉलोनी XYZ वालों ने कहा कि देखो भई नियम तो हमने बना दिये लेकिन मुझे नहीं लगता हैं कि हम इन नियमों को आम लोगों तक पहुचा पाएंगे थोड़ा सा मतलब हटे कटे लोग जमा करो कॉलोनी के जो लोगों को दिखा सके क नियम का पालन करना जरूरी हैं तो इन लोगों ने अलक से 10 हटे कटे लोग चुन लिये जो कि नियमों का पालन करवाएंगे नियम का पालन मतलब execution कराएंगे execute कहला करवाएंगे और इसी में से ये चुने गए तो जब नियम बनाने वालों में से ही 10 लोग चुने जाते हैं तो इसे कहा जाता है पारलिया मेंट्री सिस्टम और जब अलग से लोग चुने जाते हैं तो प्रेसिडेंशल सिस्टम या नियम बनाने वाले लोग अलग हैं और नियम को लागू करने वाले लोग अलग हैं वो इनको बस बता देंगे कि ये नियम है और लागू तुम्हे कराने हैं इनमें पता है कि नियम वही थे जो उन्होंने बनाये थे और उन दस लोगों को लागू करवाने हैं। अब सवाल है कि यहां यह जो 10 लोग चुने जाएंगे यह किन से चुने जाएं। तो हमने का आई ऐसा कर लेते हैं, जिन लोगों के भी, मतलब मान लेते हैं कि इन 100 लोगों को जो चुना गया, उसमें 2 पार्टी, एक का नाम था कॉंग्रेश और एक का नाम था बीजेपी, इन 2 पार्टीों के 100-100 कैंडिडेट उतरे थे, और मान लेते हैं कि एक पार्टी के क यही है हमारे देश का parliamentary system, पारलियामेंटरी शिस्टम में कानून बनाने वालों में से ही कानून लागू करने वाले चुने जाते हैं, और यहां पर यह जो 10 लोग है, इनके चुनाव अलग हुए, यह जो 100 लोग है, इनके चुनाव अलग हुए, मतलब चुनाव कितनी दार हु यहां उनको पता है न कि नियम क्यों बनाया, क्या जिरीजन था, और उनको ही लागू करवाना है, तो वो लागू सही धंग से कर पाएंगे, जैसे भई, आपने अपने नोर्स बनाये, तो तुम उसे खुद बढ़िया पढ़ सकते हो, कि पडोसी पढ़ के दिखाएगा, तु यहां भी ऐसा दिखे, समझ जाना मैं सचिन लिख देता हो, तो इसका मतलब तुम ही जान सकोगे, डिकोट तुम ही कर पाओगे, तो इसमें कॉडिनेशन अच्छा होता है, कानून बनाने और लागू करने वालों के बीच में, लेकिन यह कई बार ऐसा होता है, कि इन सौ लो बनाओ, हमें लागू करने में गालिया खानी पड़ रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि थोड़ा तो जगड़ा रहता है, यहां पर एक्जीक्यूशन वाले और लेजिसलेचर के बीच में ठीक रिलेशन नहीं रहते, लेजिसलेचर वाले कुछ आदर्शवादी कलपना में लगे होते हैं, और जो एक्जीक्यूशन वाले और रियालिस्टिक चीजों को जानते हैं, तो थोड़े जगड़े तो रहते ही है, लेकिन इसमें बड़ी चीज होती है, कि इसको यह डर नहीं रहता है, कि मुझे कोई भगा देगा, उसे पता है कि जब तक मुझे चुन हमारा बहुमत होगा, तब तक तुम्हारे वो दस लोग होंगे, बहुमत खतम, वो दस लोग भी खतम, तो इस कारण से थोड़ा सरकार कैसी रहती हैं, लेकिन जवाब दे रहेगी, क्योंकि उन्हें डर रहेगा बहुमत, खतम हो सकता, इसी डर में वो थोड़ा बेटर तरी के से काम और कर पाएंगे, हमारे देश के सविधान सभा ने जब सविधान का निर्मान किया, तो पारलियामेंटरी विवस्ता को तीन कारणों से, बड़े तीन कारणों से चुना, पहला तो हम 1919 से इस पारलियामेंटरी विवस्ता में सच में आ गये थे, क्योंकि 1919 में राज जवाब देया सरकार चाहिए, responsible government चाहिए, जो हमारे देश के नागरिकों के लिए ज्यादा से ज्यादा कल्यान के काम कर सके। तो parliamentary system में पहले तो character क्या होते हैं, सबसे पहले तो दोहरी कार्यपाली का, executive भी दो होते हैं, एक होता है वास्तविक और एक होता है नाम मात्र का, वास्तविक, प्रधान मंत्री और नाम मात्र का रा, अब आप सवाल ले इस दिमाग में लगाए कि सर ऐसा क्या जरुवत जाने की, जिस जगह पड़ सरकार unstable हो, तो इतना बड़ा देश, सरकार कभी गिरे, कभी संबले, फिर गिरे, तो ऐसी situation में जब सरकार गिरी हुई रहेगी, तो देश की बागदोर के लिए नाम मात्र का ही सही, पर कोई न कोई तो मुखिया होना चाहिए, अन्यता ऐसी situation में स्ततिया भयानक हो सकती है, इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, parliamentary system में, dual execution, एक real और एक नाम मात्र का, दूसरा, जो कानून बनाने वाले हैं, वही कानून लागू करने वाले, तो वो दोहरी भूमी का में आ गए, वो legislative भी हैं, और वो executive भी आ गए, तो उनके दो-दो काम हों मास्टरी GS बढ़ाता है, मास्टरी CSET बढ़ाता है, तो यह parliamentary system का ही लक्षन में अपने अंदर लाया है, दूसरा, बहुमत प्राप्त दल मंत्री परिशत का गठन करेगा, गबड सिंग को याद करेंगे, जब तक आपके बहुमत हैं, तब तक आपकी सरकार बहुमत खतम, सर प्रती सामुहिक रूप से उत्तरदाई, सामुहिक का भी प्राय बस इतना सा हैं, कि अगर एक व्यक्ति के प्रती भी अविश्वास का प्रस्ताव सदन्य पारित कर दिया, तो यह मान लिया जाएगा, कि पूरे मंत्री परिशत के खिलाप, अविश्वास मतलब, no confidence motion पारित हो चुका है, विधाईका और कारेपालिका की दोहरी सदस्यता, वही व्यक्ति कानून भी बनाएगा, और वही व्यक्ति उसका एक्जीक्यूशन भी करेगा, अब उसकी क्या है, तो हमने देखा कि एक्जीक्यूशन और कारेपालिका में थोड़ा सा कॉडिनेशन ज्यादा क्रशी कानून वापिस लिये तो उनका भाशन सुना था, उन्होंने अपने भाशन में काहा था कि हम अपने लक्षों को जनता तक पहुचाने में सफल रहे हैं और इसलिए हमें यह कानून वापिस. मान लीजे कि हमारे देश में presidential system होता और मोधी जी कानूनों को वापिस लेने की बात करते तो मोधी जी कहते मैंने समझाया था इनको कि ऐसे कानून किसी काम के नहीं है पर मेरी मानता कोन है लेकर आ जाते है ऐसे डब्बे के कानून मेरे पास पर यहां ऐसा क्यों नहीं बोल सक की निरंकुष प्रपूतिओं पर रोक कारण यह है कि कार्य पालिका को हमेशा डर रहता है कि अगर अपनी सक्ति का बहुत ज्यादा दुरूपियों किया तो मेरा बहुमत समाप्त हो सकता है लेकिन यह वास्तवीक रूप में पूर्ण सत्य नहीं है अगर पूर्ण पहुमत की सरकार बन गई हो तो ऐसा कार्यपाली का को डर लगना बंध हो जाता है पिछले 8-9 वडशो का अनुभव आपके पास है वेकलपिक सरकार ये बहुत अच्छी बात होती है जैसे प्रेसिडेंशल सिस्टम में मान लेते हैं कि राष्ट पती के खिलाप महाभियोग आया तो पिर ऐसा नहीं होगा कि उपराष्ट पती ही अब बचा हुआ कारेकाल पूरा करेगा बलकि नए चुना होकर बचे हुए कार पती है अगर एक सरकार ने बहुमत खो दिया तो दूसरे से पूछ लो क्या तुम बनाने के लिए तयार हो क्या तुम बहुमत साबित कर सकते हो अगर वो भी मना कर दे तो फिर आपको चुनाओ का विकल्ब ढूणना पड़ेगा मतलब सरकार के खत्म होने पर चुनाओ जरूरी नहीं है इसका उधारन ले लिजे महाराष्ट से एक ने बहुमत खोया तो क्या नए चुनाओ करवाए हमने नया मुख्यमंत्री खड़ा कर दिया हमने का आप इनके पास बहुमत है जिनके पास बहुमत है उनको शपत दिलानी है बस शपत दिलाने के बाद वो अप सरकार पूरा नया कार्यकाल कंप्लीट करती तो यहां पर वेकल्पिक सरकार की विवस्ता होती और जनरली माना जाता है कि इसमें जितने भी लोग पार्टी में बहुमत में है उन सब की राजनितिक विचारधारा एक है पर दोश क्या है दोश है वही गबड सिंग का डर है अईस्तिर सरकार दूसरा नीतियों की अनचिस्ता देखो अनसर्टेनिटी कैसी हो जाती है सरकार की जब गयरेंटी नहीं है तो सरकार ने आज वादे किये लोगों ने भरोसा किया सरकार गिर गई अब ऐसी सिच्वेशन में जो नहीं सरकार है क्या उनी नीतियों को लेकर आ परकार में कई बार मंत्री मंडल अपनी शक्तियों का दुरुपियों करता है जो कि आजकल बढ़ रहा है शक्ति प्रतक करन के खिलाप हैं मौन्टेस्क्यू बोल चुके थे कि तुम्हें तीनों काम अलग-लग व्यक्ति से करने चाहिए तुमने तो दो काम एक से कराए और ती बहुत ज्यादा हैं जिसके जीवन्तुधारन महराष्ट में हमने देखे हैं कि किस तरीके से सुभस मुख्यमंत्री शपत लेते हैं और अगले दिन पता चलता है वो मुख्यमंत्री है ही नहीं तो ये कितनी भयानक इस्तती हैं कि आपको इतनी जरुवत पढ़ गई कि क्योंकि इतने बड़े राज्यका इतना बड़ा मुख्यमंत्री ये थोड़ा सा बूरा लगता है कि हमारी डेमोक्रेसी में सत्ता की ललक कई बार डेमोक्रेसी की मूल आवश्चक्ताओं को समझ नहीं पाती तो ये उनके करेक्टर हैं ये इनकी स्पेशलिटी है और ये उन जहां ब्रिटेन की बात करें तो हमने ब्रिटेन से बली पारलियमेंटरी सिस्टम लिया लेकिन हमारा पारलियमेंटरी सिस्टम उनके पारलियमेंटरी सिस्टम से अलग है पहला हमारे पारलियमेंटरी सिस्टम में कही से कहा तक शेडो कैबिनेट का कोई कंसेब जो शेडो क जो विपक्षी हैं वो बिल्कुल उतने ही मंत्री बना के रखता हैं और हर व्यक्ति को ओरिजनल मंत्री के कार्यों पर ध्यान देने के लिए कहता है ताकि इसके बाद जैसे सरकार गिरे तो इनको सब पता हैं कि उस मंत्री ने क्या क्या किया था इमीडियेटली वो उनके कार् सरकार कभी भी गिर सकती है जैसे अभी ब्रिटेन में लगातार सरकारे गिरी दूसरा ब्रिटेन में आज भी राज तंत्र है हमारे यहां पर गन तंत्र आ चुका है क्योंकि हम लोकतांत्रिक गन तंत्रिक है और वो लोकतांत्रिक राज तंत्रिक है वहां पर अभी भी सबसे प्रमुक उनका एक पर्टीकुलर खांदान का व्यक्ति ही बनेगा। भारत में संसदिय व्यवस्ता को क्यों अपनाया भारत की विशाल जन संक्यात की जगह मैं ये कहूँ भारत की विविदता। पारलियम एंट्री सिस्टम में क्या होता है कि अलग-अलग समुदाय के लोगों को सरकार में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है। लेकिन प्रेसिडेंशल में नहीं होता ऐसा क्यों क्योंकि प्रेसिडेंशल में सरकार को जुन को चुनना है वो किसी जगह से चुने लगता है कि उन्हें अपने बेटे को कानून मंत्री बनाना है तो वो कानून मंत्री अपने बेटे को बना सकते हैं राष्ट पती किसी भी व्यक्ति को चुन सकता है किसी भी पद के लिए कहां अमेरिका में हमारे यहां के प्रधान मंत्री को जब भी किसी को मंत्री बनाना है तो पहले तो वो सदन का सदस्य होगा, अगर वो बाहर का है, तो छे महिने के भीतर सदस्यता लेनी पड़ेगी, तो जो हमारे देश के अलग-अलग शेत्रों से लोग चुन कर आये हैं, हमें उन्ही में से मंत्री पद चुनने हैं, वली विकल्प कम हैं, लेकिन देश के अलग अलग भागों का प्रतिनिधित्व मंत्री परिशद में होगा ही, फिर उत्तरदाई सरकार बहुत जरूरी हैं, और संसद्य विवस्ता के हमारे पास अनुभव थे, उन्नीस सो उन्नीस, उन्नीस सो पैथीस, जो चुना उस कानूनों के लागू होने के बाद हुए थे, वो पारलिया मेंटरी सिच्टम हमें सिखा चुके थे, बहुत सारे सवाल इसमें आये हुए हैं, थोड़ा सा ब्रेक ले लीते हैं, मेरातन क्लास आप लोग बहुत बेहतर तरीके से पूरा कर रहे हैं, इसे प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए, मैं आपका दो मिनिट का समय लुगा ताकि आप को आने वाले समय में एक बहतर तरीके की जानकारी मिल सके यदि आप 2024-25 की प्लानिंग कर रहे हैं, 2024-25 यदि आप एक प्रॉपर तरीके की गाइडलाइन प्रॉपर तरीके से तयारी पूरा करना चाते हैं, तो आप जुड़ सकते हैं अनकेडमी के साथ, सवाल ये है कि क्यों Unacademy तो ये सब्सक्रिप्शन वैसा सब्सक्रिप्शन नहीं है जैसे बाकी प्लेटफॉर्म में कोर्स आप जब पर्चेस करते हैं तो आपको एक टीचर और एक कोर्स दे दिया जाता है ये का ऐसा Unacademy सब्सक्रिप्शन है जिसमें आपको किवल एक time limit bounded है बाकी कोई boundation नहीं है आप अपने सब्सक्रिप्शन में सारे टीचर की क्लास देख सकते हैं एक अभी subject पर जितने क्लासे चल रही हो सब देख सकते हैं जितने test हो रही हो सब दे सकते हैं अलग से subscription नहीं लेना इसी में आपको material मिलेगा, इसमें आपके doubt clearing होंगे, इसी में आपको complete classes मिलेगी, multi educators मिलेगे, और सबसे बड़ी बात, आपको अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका, तो यदि आप तयारी की planning करें और online platform ढून रहे हैं, तो मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि इससे best और कोई नहीं, पिछले दो वर्षों का अधबुत result आपके सामने है, स्क्रीन पर आप देख सकते 170 से ज्यादा टॉपर 2020 में, और 197 टॉपर 2021 में अनेकेडमी ने दिये, सबसे बहतरीन result, और इस समय अनेकेडमी ने एक बहतरीन चीज किये, जो खास करके उन विद्यारतियों के लिए जो गरीब है, उन्हें लगता है कि वो, क्योंकि अनेकेडमी सबसे बड़ा platform है online में, जो सबसे ज्यादा free material उपलब्द कराता है, लेकिन कई बच्चों का कहना था कि हमें अनेकेडमी से classes चाहिए minimum price में, तो अनेकेडमी लेकर आया है अनेकेडमी store, इसके माध्यम स आपको GS, CSET और Current Affair की classes, बहुत minimum price में, ये recorded classes भी रहेगी, live classes भी रहेगी, ये module टाइप है module, module किसे कहते हैं, यदि आपने YouTube पर बहुत कुछ कवर कर लिया, लेकिन आपको दो सबसे कवर करने हैं, तो आप अनेकेडमी स्टोर के माध्यम से कवर कर सकते हैं, पर अगर आप complete preparation चाहते हैं, complete preparation, तो आपके पास है plus और iconic, आइकोनिक क्या होता है, आइकोनिक में आपको एक mentor अलोट किया जाता है, जैसे मान लीजा आप MK Live Refer Code यूज़ करेंगे, तो आपको दो mentor मिलेंगे, एक mentor तो मिलेगा, जो अनेकेडमी देगी, और एक मैं, क्योंकि आपने MK Live Refer Code आइकोनिक जो है, उसमें सारे plus benefit, one-to-one mentorship, discord नामक एप पर doubt solving session होते हैं, पूरी तरह से library, आपको open library खास करके digital library, और offline test भी इसमें उपलब्द कराई जाते हैं, अब अनेकेडमी offline mode में भी आ चुका English Medium में, वहाँ भी आपको offline के साथ ये पूरा online subscription plus वाला मिल जाता है, plus में सारी चीज़े मिलेगी, बस mentor नहीं मिलते हैं, बाकि आपको C-set, GS, current affair, question test, series, doubt solving, सारी चीज़े मिलते हैं, material भी आपको लेना नहीं है, सारा material, आपको free of course लिया जाता है, iconic में physical material मिल जाता है, plus में आपको पूरा digital material मिल जाता है, ताकि आप बेटर तरीके से तयारी कर सक MK-LiU हमारा refer code है, यह क्या होता है बई, तो हमारा यह refer code आपको instant 10% discount और सबसे best offer उपलब्द कराता है, साथी साथ MK-LiU में हम doubt clearing के माध्यम से आपको guidance उपलब्द कराते हैं, mock test आप हमारे वाले test देते रहोगे, personal mentorship हमारी तरफ से मिलती हैं, और unacademy के वो सारे benefit, एक ही course मे pre-mains interview, सारी तयारिया आपको उपलब्द कराई जाती है, तो यह है unacademy online platform, भारत का सबसे best platform, अगर आप इस से better platform ढूण पाए तो मुझे comments करिएगा, बाकि आप लोग अपने मेरा थन class को पूरा देखिएगा, मेरा दावा है कि इस class के बाद, न केवल revision आपका better होगा, बल कि इस class को आप 2-3 बार देख लिजे, आप इंडियन जोगराफी में, 10 में से 7-8 सवाल केवल इस class से ही अटेम कर लें, प्रॉपर याद करेगा इसके material को, पीडियप को हमने इसी class में नीचे link कर दिया है, तो सभी को बे stop luck, continue देखते चलिए, मेरा थन class, धन्यवाद, कार्य कार्यपाली का विधान मंदल के प्रती उत्तरदाई बना रहता है, अब देखो यहाँ थोड़ा सा विधान मंदल आता है, तो हिंदी माध्यम के दिमाग में आता है, अच्छा राज्य की बात नहीं, एक्चुली उसने ट्रांसलेशन क्या कर दिया, लेजिसलेचर का, जब क को चुनी है, जो मंत्री मंदल सोरूप की सरकार के अंतरना सिद्धान को अभिवेक्त करती है, 2017 का सवाल है, जल्दबाजी बहुत खतरनाक है तुमारे लिए, तुम पेशंस के साथ उत्तर दोने, तो सब पता होकर भी उत्तर बिगड़ जाते हैं, क्या सरकार जनता के प्रत उत्तरदाई मानी जाएगी, संसद के प्रति कहें, ज्यादा बेटर कहें तो लोक सभा के प्रति कहें, ज्यादा बेटर कहें तो निचले सदन के प्रति कहें, ऐसी सरकार के विरुद्ध आलोचना को कम से कम करने की व्यवस्ता, आलोचना का कोई कमी का टार्गेट है, कहीं बताया मैंने, ऐसी सरकार के कामकाज में तेजी लाने की क्रियाविदी जिसके उत्तरदाईत्व धिन प्रती दिन बढ़ते जाए, बकवास है पूरी तरह से, उस शाचन अध्यक्ष के हातों को मजबूत करने का एक साधन, जिसका जनता पर नियंत्रन, क्या ऐसी कोई चर्चा सामूहिक उत्तरदाईत्व को सुनिश्चित करने के लिए संसदिय लोक्तांत्रिक की एक किरियाविदी, अब वो जनता के प्रती, मतलब एक तरीके से जनता के कल्यान के लिए संसद को ये काम देना कि सरकार सही काम कर रही है या नहीं, हालेकिन सामूहिक उत्तरदाईत्व रहेगा, तो आंसर आना चाहिए था केवल और केवल option थी, फिर है 2020, देखो सवाल कितनी बार cut-paste हुए है एक ही, हमने देखा 17 में आया है सवाल, 46 वा था और 99, मतलब दो सवाल उस साल आये थे, और 2020 में फिर से वही सवाल है, संसद्य विवस्ता वाली सरकार वह होती है, क्या सभी राजनितिक दलो का सरकार में प्रतिनिदित्व का हामने, तभी शेत्र का प्रतिनिदित्व हुने की संभावनाए रहती है, सरकार संसद के प्रति, अब देखो, एक ओर सवाल में बता दू कि 2004 का या 5 का सवाल मुझे याद नहीं आ रहा है, तब सेम सवाल है, या ह दिये गये थे। लोग सभा के प्रती, राज्य सभा के प्रती सामूइक उत्तर दाईतुव किसके प्रती हैं। संसद के प्रती और राष्टपती के प्रती। अब उत्तर आना चाहिए था। क्योंकि रियल में सरकार का सामुईक उत्तरदाईत वर राज्यसभा के प्रती, राश्टपती के प्रती, वो केवल किसके प्रती सामुईक कलेक्टिवली रिस्पॉंसिबल है, तो सवाल को option के according चुनना पड़ेगा, अब आप यहाँ पर क्या कह रहे हैं, संसत के प्रती होती ह और उसके द्वारा उसे हटाया, जा सकता है, जबकि सरकार को हटाने में राज्यसभा का कोई रोल है यही नहीं, तो वास्तविक रूप में option हमारे पास, अगर यहाँ एक और आ जाता, जिसमें संसत की जगा लिखा होता, लोकसभा, तो वो ज्यादा सटी का आंसर होता, या करना है, उसने कही नहीं काय कि वही सही होगा, अधिख सही का मतलब संभावनाय बदल तीरह सकती है, फिर भारत और बरिटेन की संसदिय व्यवस्ता में क्या-क्या अंतर है, तो पहली बात तो है कि बरिटेन में आज भी राज्तन्त रहे और संसद की आज भी ब्रिटेन में संसद जो कह दे, वही अंतिम कहा जाएगा, न्याय पालिका भी उसका पुनर अलोकन, यहां तक की न्याय पालिका से उपर भी कोई न्याय पालिका वहां है, उनका उच्च सदन, उनका उच्च सदन, न्याय पालिका से भी अधिक ताकत रखता है, कहां? बृतेन में, हमारे द जहानी में सारी बात बता दू कि जो कल बेसिक स्ट्रक्चर का जगडा था, वो ऐसा मत सोचना कि जो लोक सभा में इंद्रा गांधी कर रही थी, ठीक है इंद्रा गांधी एक राज नितिग्य है, लेकिन उनके सलाकार तो कानूनी विशेशग्य है न, तो वो ये सला देते थे कि हमारा पारलियमेंटरी सिस्टम काहां का है, ब्रिटेन का, और ब्रिटेन में तो व्यवस्ता यही है, इसलिए आप घवराएनी आपको जो पारित करना है, पारित करते चली, वो तो अच्छी बात है कि समय रहते हमारी न्यायपालिका ने कहां, हमारा उनसे प्रेरित है, पर कौपी नहीं है, जैसे कई बार सिनेमा में मूवी मिल एक डायलोग आता है, कि प्रस्तुत सिनेमा सच्ची घटना से प्रेरित है, प्रेरित कहां मतलब उससे इंस्पायड है, पर ओरिजनल सच्ची घटना पर आधारित है, तो हम कहेंगे कि वह ओरिजनल घटना का ही नय रूप दिखाया जा रहा है, तो आधारित वर्ड कहां, तो वह सच्ची घटना पर बेजड है, मतलब उ लगबग सच्ची घटना से सिमिल्यारिटी रखेगा, पर कहां प्रेरित है, प्रेरित का मतलब उ सच्ची घटना हो जरूरी नहीं है, हां उसके जैसा कही हुआ होगा तो वही हमारा जो parliamentary system है वो क्या है प्रेरित है पर वो उस पर आधारित इसका सबसे बड़ा प्रमान है कि हमारे यहां गंतंत्र है हमारे यहां सविधान की दूसरा प्रधान मंत्री के लिए निम्न सदन की सदस्यता अनिवार और obviously भई बिटेन में जो उच्च सदन है वो चु करनाता हुने है कि जो सबसे महतुपुर्ण पद होगा वो राजा का रिष्टेदार नहीं होगा इसलिए उन लोगों ने कहा कि हमारे यहां जो प्रधान मंत्री बनेगा वो केवल निम्न सदन का ही रह सकता है हमें ऐसा टेंशन की जरुवत नहीं क्योंकि हमारा जो अपर हा उसरे उच्छ सदन है वो राजा महा राजाओं के रिष्टेदार नहीं बलकि राज्यों का प्रतिनिदित्व करने वाले व्यक्ती हैं तो राज्यों का प्रतिनिदित्व संग की विशेष्टाओं के अंतरगत है वापिस चले जाएंगे, बस इतना ही काम है, मतलब उनको एक तरीके से काम सोपा है, कोई भी सम्मान देना हो, गिप्ट बाटना हो, उसके लिए, हमारे यहां पर और भी जिम्मेदारिया है, ठीक है, वो जिम्मेदारिया विवेकिय वाली केवल परिस्तिति वाली हो, कंडिश कारपरदान करने के लिए भेजे गए है, या फिर उनके साथ खाना खाके, ये गवरो महसूस किया जा सकता है, कि हमने बृटेन के साथ खाना खाया, तो हम यह कह सकते कि बहुत बड़ अंतर है, हमारे हां के राष्ट्रबती को डिस्क्रेशनरी पावर है, वो परिस्तितिति अमंत्रन दिया वहां कि महारानी ने का कि हम आपके साथ भूजन करना चाते हैं, कोई चोटी गटना नहीं है, कि उनके खिलाप लड़ने वाले व्यक्ति से मिलने के लिए महारानी आतूर है, क्योंकि महारानी जानती थी, कि यह अकेला व्यक्ति पूरे संसत को भी डरा देत जो मुझसे भी नहीं ढ़ती हैं, मैं देखो तो सही है महान शक्स है को, तो उस समय क्या होता था कि महारानी से मिलने वाले जो लोग थे थे न, वो लोगे कि स्पेशल ड्रेस कोड पहनते थे, वकाइदा सूट बूट, अब महारानी महारानी के साथ कास्तुर्बा गांधी तो सूट बूट और सब चीजे पहनते थे, महात्मा गांधी उसी भेष में मिलने गए थे, तो कई पत्रकारों ने काई कि आप महारानी के सामने ऐसे अर्दनग अवस्ता में जाएंगे, तो उन्हों बहुत शालींता से जवाब दिया, जितने जरूरी है, उतने हैं, बचे इतनी शालींता से, कोई वेक्ती होता तो घुसे में आ जाता कि ये क्या लगा रखाएंगे, इतनी शालींता से जवाब दिया, कि पत्रकार सोच में पढ़ गया कि अब इसका जवाब क्या दे, बहुत अदवुत सी कहानी, ये कही डायलोग में खतम कर दी, तो वापिस आते हैं, ये difference है, parliamentary system है, बृतेन और भारत का दोनों में, आईये अब समझ लेते है, parliamentary system में मान लेते हैं कि मनमोन सिंह थे, राज्य सभा से आये थे, इंद्रा गांधी भी एक बार राज्य सभा से आकर प्रधान मंत्री पत सुशोबित कर चुकी है, तो याद रखिए low confidence motion प्रधान मंत्री के खिलाप नहीं होता है, प्रधान मंत्री सहीत मंत्री परिशत के खिलाप होता है, low confidence motion में प्रधान मंत्री अपना दावा या अपनी ब उपस्तित होंगे, जिम्मेदारी लेंगे, सभी सवालों के जवाब देंगे, सदन को प्रेरित करने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो मतदान में भाग नहीं, अब मानलो लोग कॉन्फिडेंस मोशन खतम हो गया और वो हार गए, तो अब इसका मतलब लोग सभा खतम, वे क्या क मतलब लोग सभा के सभी लोगों को बताया कि घड़ जाओ, तयारी करो, नए चुनाओ, इसे पीटी का रिजर्ड आया, अब मानलो जो वेक्ति IPS और या IRS बना हुआ है, पीटी का रिजर्ड फेल हुआ, तो क्या उसका कह दिया कि IRS भी गया, भई IRS तो है वो चला अपनी नोक जे चुनाओ, हम फेर से वैसे ही शाशन का दौर शुरू करेंगे, तो यह मत सोचेगा कि लोग सभा में अगर बहुमत प्रधान मंत्री का चला गया, और वो राज्य सभा के सदस्य हैं, तो उनकी सदस्यता पर कोई संकट नहीं आएगा, हाँ, इतना ही है कि अब लोग सभा कि वो नेता नहीं रहे क्योंकि प्रधान मंत्री लोग सभा का नेता होता है, केश्वानन भारती बनाम केरर राज्य में जो बेसिक स्ट्रक्चर वर्ड है उसमें यह भी कह दिया है कि हमारे देश में संसदिय शाशन प्रनाली सविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है, मतलब अध्यासात्मक प्रनाली नहीं ला सकते, वही प्रनाली आपको सुधारनी है, अब आते हैं अध्यासात्मक प्रनाली, तो उसके कैरेक्टर क्या है, कार्यपाली का एक ही, यहां कोई नाम मात्र का और वास्तविक नहीं, जो वास्तविक है, वही वास्तविक रहेगा, नाम मात पराष्टपती पिर उतने टाइम के लिए पदभार स्तंभाल लेता है, तो ऐसा नहीं है कि वहाँ कभी कुछ घटना क्रम हो जाये तो नहीं होगा, वहाँ उपराष्टपती वह सारा काम कर लेंगे, विधाईका और कारेपालिका का अलग अलग चुना होता है, जो कानून बन अमेरिका के चुनाओ बतादू, अमेरिका में तीन चीजे है, एक विधाईका, एक कारेपालिका और एक न्याईपालिका, तीनों बिल्डिंगे अलग अलग है, ये बिल्डिंग है अमेरिका की जहाँ दो कमरे हैं बड़े-बड़े, एक को नाम देंगे हम अपर हाउस और को नाम देंगे हम lower house और दूसरा है जो white house के नाम से बड़ा famous building है जहां राष्टपती रहते हैं उनकी meeting होती है बाच्चीद होती है निड़ने लेते हैं और एक building है जो वहां का supreme court कहलाता है जो कि अपने आप में भी एक महतुपुर्ण जगह है अब कल्पना करिए कि वहां दो पार्टी है पार्टी एक का नाम x और दूसरी पार्टी का नाम y है मान लीजे कि पार्टी lower house में x पार्टी के लोग ज्यादा और y पार्टी के लोग कम है और यहां जो राष्टपती बना है वो y पार्टी का है राष्टपती और बहुमत किसका है उससे कोई तकलीब क्योंकि वो धर कानून बना रही है और इधर ये महोदय है लागू करवा अब आप यह सोच रहे होंगे कि सर यह कैसे हो पाएगा तो यह संभव हो है दो बार चुनाओ कराओ पहली बार चुनाओ कराओ member of parliament के लिए मान लेते ही कि member of parliament वहाँ 400 सीटे है तो x पार्टी ने 400 लोग उतारे y पार्टी ने 400 लोग उतारे और मान लेते हैं कि x पार्टी के दो-दो लोग भेज कर 100 लोगों का अपर हाउस बन जाएगा तो यह उनका लोवर और अपर हाउस हो गया रेटी अब सरकार बनानी है राष्टपती के लिए दो candidate खड़े होंगे अब वो लोग क्या करेंगे अपने फिर से 400-400 लोग भेजेंगे और कहेंगे कि आप उस शेत से मेरे प्रतिनिधी बनकर चुनाव लड़ोगे प्रतिनिधी बनकर अब वहां से 400 लोग इधर से 400 लोग और फिर से चुनाव है और पता चला कि वाय पार्टी ने 300 सीटे जीत गए तो यह जीते हुए लोग है यह वापिस अपने घर जाए हमने का भी तुम बस जीतने के ल गया कि मैं राष्टपती बन गया तो वाय पार्टी वाला राष्टपती बन गया अब उसे मंत्री बनाने है किसी को तो अब वो अपनी मढजी से जिसे चाहे उसे वो पद दे सकता है वो भी आपिसली वो भी उन लोगों को ही पहला पद देने की कूशिच करता है जो उनकी party के हैं, जो उनके साथ काम कर रहे थे, कभी-कभी उनको विशेशग्य की जरुवत हो, तो विशेशग्य को भी पद दे देते हैं, वहाँ उनको ऐसा foundation नहीं है, कि जो lower house के थे उनी में से चुनना है, या upper house में से चुनना है, वो किसी को भी चुन सकते है, तो अमेरिका में इलेक्षन कितनी बार होते हैं, दो बार, कितने जो लोगसभा के इलेक्षन होते हो, मात्र कितने वर्ष के होते हैं, केवल दो साल के लिए लोगसभा चुनी जाती है, केवल दो लोगसभा का कार्यकाल दो साल का है. तो अमेरिका के लोगसभा का इलेक्षन मात्र दो साल और राष्टपती का इलेक्षन विधाईका और कार्यपालिका की एकल सदस्यता एकल मतलब विधाईका के लोग विधाईका में जाएंगे और कार्यपालिका के लोग उनका आपस में कोई कौमन ऐसा एक भी वेक्ति नहीं है जो कहें कि मैं विधाईका में भी जाऊगा और मैं ही कार्यपालिका में अलग-अल जैसे ही बाईदेन आये और बाईदेन ने गोष्णा की, कि अगले चार साल में मेरी योजना ये है, तो जितने भी लोग है सब को भरोसा हो गया ना, कि चार साल में तो कोई चीज बदलने वाली नहीं है, हाँ, वहाँ तो जनरली ऐसा होता भी है, कि वही वेक्ति फिर से, जी पालिका के गठने तु व्यापक आउसर है, व्यापक मोके है, विकल्प है, आउसर की जगह मैं कहोगा विकल्प, कैसे भई, कानून मंत्री, अब हमारे देश में आज वित्त मंत्री हमें बनाना हो, तो हमें उन्हीं 545, 245 भीड में देखना है हमारी पारटी के, और उसमें द यक्ती को, किसी भी डॉक्टर को, किसी भी विशेशग्य को कह सकते हैं कि ये पार तुम ले लो, हमारे यहां पर ऐसा संभव नहीं है, तो वहां कार्यपालिका के लिए कापी विकल्प होते हैं, अध्याशात्मक विवस्ता के दोश क्या हैं, कोई जिम्मेदारी नहीं, करते चलो, जब चुनाव आएगा तब का तब देखेंगे, तो उत्तरदाइत वकाभाव सबसे बड़ा उधारन ट्रम सापका ले लो, जब उनको लगा तो उन्होंने पेरी समझोते को भी मना कर दिया, जब उने लगा तो युनिसको से भी अपने आपको अलग कर दिया, मत पालिका और विधाईका में कॉडिनेशन नहीं होता है, कई बार, अब सोचों कि यहाँ एक्स पार्टी का बहुमत और राष्ट पती है, आपको लगता है, एक्स पार्टी के बहुमत वाले लोग जो कानून बना रहे होंगे, वो वाई पार्टी का राष्ट पती सोचेगा की लागू करवाएं लागू करवाएगा भी तो पूरे मन से लागू नहीं करता कई बार दिक्कते आ जाती है और तीसरा ड्रॉबेक हैं कई बार राष्टपती के निरंकुष आटोक्रेट होनी की भी पॉसिबलीटी है जैसे की कई बार देखा गया है अमेरिका के सिस्टम अब आते हैं भारत की फेडरल सिस्टम जो हम समझ चुके हैं फेडरल में क्या होगा तो एक साथ दो-दो सरकारे होती हैं युनिट्री में हम देख चुके बस एक चीज मैं बता दू संग भी तीन प्रकार के होते हैं संग भी तीन प्रकार के होते हैं संग मतलब तो अगर हम बात करें, तो जहां केंद्र और राज्य सरकारों को बिलकुल बराबरी, जैसे कि बेस्ट इक्जामपल, अमेरिका, एक आइडियल फेडरल सिस्टम माना जाता है, लेकिन दूसरा फेडरल सिस्टम, जहां केंद्र तो बहुत ताकतवर है, लेकिन राज्य को उतनी ताकत नहीं है, लेकिन है उनके पास भी कुछ विशा है, तो इसको कहते हैं इंडियन फेडरल सिस्टम, जिसको हमने यूनियन नाम दिया है, और एक आउस्टेलिया का फेडरल सिस्टम भी है, आउस्टेलिया के फेडरल सिस्टम में केंद्र को ताकत कम, और राज्य के पास ताकत ज्यादा हैं, तीनों ही federal हैं, तीनों ही federal के उधारन हैं, लेकिन ideal federal किसको कहेंगे, अमेरिकन फेडरल सिस्टम, इंडियन फेडरल सिस्टम भी ideal नहीं है, समा योजीत है, हमने अपनी परिस्तितियों के नुसार उसको बनाया है, और ये ऑस्टेलिया का federal system है, भारत का federal system क इससे ज्यादा प्रेरीत है, कनाडियन फेडरल सिस्टम से ज्यादा प्रेरीत है, उसके जो प्रावधान है फेडरल में लगबग हमारे भी वही प्रावधान है, तो यह हम कर चुके संसदी अध्याशात्मक नहीं, भारत की संग्ये व्यवस्ता, तो अब हम आते हैं केंद्र और राज्य के संबंदों पर, केंद्र के जो राज्य के साथ संबंद है वो कितने प्रकार के हैं, तीन, पहले विधाई और प्रशाशनिक, दूसरे वित्तिय, पैसो वाले संबंदों को अलग चैप्टर दिया है, क्योंकि वो बड़े इंपोर्टेन है, सारे जगडी की तो वही बारा है, वो फाइनेंशल रिलेशन के लिए याद रखना है, तो एक और एक ग्यारा दोनों की ताकते बढ़ी, तो हम उसे कहेंगे विधाई और एड्मिनिस्ट्रेटिव रिलेशन, और बारा में फाइनेंश्य रिलेशन रहेंगे, तो सात्वी अनुसूची में 266 तक कहें तो कौन-कौन से संबंद आ जाएंगे प्रशाषनिक और विधाई का, 265 ही कहो, और 266 से लेकर 293 तक वित्तिय संबंद आ जाएंगे, वैसे उसमें 266 और 266 और 266 दो खजाने का वर्नन है, संबंदों की शुरुवात रियल में होती है, 268 से 293 के बीच में, ठीक अब आते हैं, पहले इनके संबंदों में विधाई संबंद जो की सात्वी अनुसूची में वर्नित है, सवाल है, विधाई मतलब राज्य किन विशय पर कानून बनाएगा, और केंद्र किन विशय पर कानून बनाएगा, विधाई या लेजिसलेचर का मतलब है, कि दोनों स तरकारे कि जो विधान, सभा और संसद हैं, उनकी शक्तिया। विधाई संबन्द को आप प्रेक्टिकली ऐसे सोचो कि हमारे केंद्र में बैठा हुआ संसद किन-किन विशय पर कानून बनाने की ताकत रखता है और राज्य में बैठी वी विधान, सभा किन-किन विशय पर कानून बनाने की ताकत रखता है legislative relation सभावों के है और जो administrative relation है वो उनके कार्य पालिका के है हमारी केंद्र की सरकार किन-किन विशय पर काम कर सकती है और राज्य के मुख्य मंत्री वाली सरकार किन-किन विशय पर काम कर सकती उसे कहेंगे administrative relation, और तीसरा पैसो का शब्दा आते ही clarity आपके दिमाग में आ जाती है, तकलीब कहा है, लेजिसलेचर में कानून बनाने पे, तो सबसे पहले तो ये बात चिस कर लेते हैं, article 246 में तीन सूची आए, वैसे चौथी सूची भी कहे दे हम तो ज्यादा गलत नहीं पर वा आर्टिकल 248 में है, 246 में संग सूची है, संग वर्ड का मतलब रहेगा, केंद्र सरका, कितने विशय है इनके पास, सव, और सव हुने का मतलब एक्स्क्लूजिवली ताकत किस की तरफ आगई, केंद्र की तरफ, अब इमेजिन करो, बाकी लोगों के विशय बहुती कम हैं, और ये सव कोई साधारन विशय नहीं, बड़े इंपोर्टेन विशय है, तो पलडा पूरी तरह से किसकी और, दूसरा है, समवर्ती सूची, जिसमें कुल 52 विशय हैं, और दोनों ही कानून बना सकते हैं, लेकिन अगर दोनों के कानून बन गए, तो केंद्र का होगा, मतलब मोटे तोर पर कहें, तो पलडा किसका भारी हो गया? बस ये पूरा राज्य सूची के विशय पर 61 विशय हैं, जो पूरी तरह से कानून कोन बनाएगा? लेकिन यहां पर भी आर्टीकल 249 हैं, यहां पर भी आर्टीकल 253 हैं, यहां पर आर्टीकल 252 के तहद भ इनके माध्यम से इस पर भी कबजा केंद्र कर सकती है, मतलब पलडा फिर किसकी तरफ गया? और सबसे अधबुत चीज हैं, अवशिष्ट जितनी भी शक्तिया भी बताई नहीं, वो सब किसके पास आगई हैं, जैसे, इसका उधारन लो, मुझे बताओ, जब भारत का लिखा जा रहा था, उस समय कंप्यूटर नाम की चीज थी, क्या किसी को पता था कि मोबाइल भी आएंगे, क्या किसी को पता था ड्रोन के माध्यम से भी डिलिवरी हो पाएगी, क्या किसी को पता था आर्टिफिशल इंटलिजेंसी होगी, यह सब नए विशय आये, इन पर और कानून बनाने का पूरा अधिकार और आने वाले टाइम में दुनिया का नियमी है परिवर्तन मतलब अगर मैं मोटे तोर पर कहूँ तो भविश्य में ये विशय और भी कम होते जाएंगे मुझे बताओ पहले जूट भी एक महतपुर्न विशय होता था जूट जो बंगा मतलब धीमे धीमे कई विशय जीरो होते जाएंगे और नए विशय आते जाएंगे और वो किसकी जोली में पढ़ेंगे मतलब पूरी तरह से कोन ताकतवर हो गया बहुत इकतरफा शाशन व्यवस्ता में केंद्र को मजबूती दी गई है और इसलिए कई बार आरोप लगता है कि ये कैसा फेडरल है ये कैसा संग है मतलब जैसे ये ऐसा समझो आप लोग तोड़ा प्रेक्टिकल लेते हैं पिताजी ने घर का बटवारा कर दिया और कहां कि अब से तुम्हारे घर का सबजी रोटी तुम खुद बनाओगे बेटे से कहां और हमारी सबजी रोटी हम अलग बनाएंगे बात्चित्ताय हो गई लेकिन हर दिन सास जाकर बोल कर आती है कि सबजी यही बनेगी तो बहुरानी ने कहां पिर ये कैसा बटवारा है इस अच्छा वापिस एक साथ सबजी बना लेते हैं तो निर्ने छोटे छोटे भी आप अगर नहीं लेने दे तो प निर्ने भी दादा जीतताय करते हैं गोलु ने फिला शर्ट पहना गोलु को वापिस घर भेजा कहां सपेज शर्ट पहन के आओ अच्छा नहीं लगता है तो इसका मतलब सारे विशय फाइनली दे कर भी उनको कुछ मिले नहीं तो आरोप तो लगाएंगे कि ये कैसा संग ह हैं जहां हमारे पास कोई ताकत हई नहीं सारे निर्ने आपको ही लेने हैं तो पिर संग क्यों बोल रहे हो युनिट्री बना लेते हैं फिर से एकल परिवार खड़्चा भी कम लगेगा और सब मिल जुलकर निर्ने भी ले पाएंगे 42 सविदान संचोधन में इंद्रा गांधी ने इन विशयों की अनुसूची में भी बदलाव किये पांच ऐसे विशय थे जो राज्य सूची में थे अब उन्हें किसमें लेकर आ गए पहला एजूकेशन दूसरा पॉरेस्ट तीसरा नापतोल चवथा वाइल लाइप और न राज्य सूची से किसमें डाल दिये गए मतलब राज्य सूची के विशय कम हो रहे वो अलग बात और इसमें और भी लगातार कमी करते चले जा रहे हैं कहां विशय आ गए समवर्ती में और समवर्ती में आने का मतलब यह हुआ कि कानून बनाने की ताकत अब और दोनों में प्रभावी अगर दोनों के बन गए तो तो नई एजुकेशन पॉलिसी लाने के पीछे में मकसद यही रहा और कोई गलत नहीं थे शिक्षा और मैं कहूंगा वन जैसे महतुपन विशय सम जबकि ऑस्टेलिया के सविधान में शक्ति विभाजन की दो सूचिया है हमारे यहां पर चार सूचिया है अवशिष्ट वाली सूचिद है नहीं बड़ उसमें सब भविश्य आ चुका है केंद्र को अधिक शक्तिया क्यों दी गई सवाल यह है कि क्या सविधान सभा में इ बटवारा देखो कुछ भी कहो बटवारे की कही न कही जो तकलीप थी वो पूरी सविधान सभा ने देखी थी इसलिए वो कोशिश करेंगे कि अब बटवारा ना हो इसलिए केंद्र को इतना ताकतवर बना दो कि बटवारे की कभी गुंजाईश ही ना हो मतलब एक जो पे और धागा मस्बूत करने का मतलब केंद्र को मस्बूत करना, तो सबसे पहला कारण था अधिक शक्ती देने का historical background, दूसरा एक और बड़ा कारण था, हम दुनिया के वो पहले देश बनने जा रहे थें, जो लोकतांत्रिक तो होंगे, लेकिन विविदता वाले, अभी तक लोक यसलिए उसके लिए जरूरिये कोई एक ताकतवर होना चाहिए, ताकि देश की एकतावर अखंडता को बनाया जा सके, प्रेक्टिकल उधारन लो, एक माता पिता जिनके पांच बच्चे हैं, और बिल्कुल पांचों इतने भयानक कुछती खेलते हैं, कि WWF भी फेल हो जात लेकिन जैसे कमरे में पिता जी का प्रवेश होता है, सबी लोग पढ़ाई करने और एक दूसरे की मदद करने में लग जाते हैं, तो ऐसा क्यों हो सका, केंद्र बहुत शक्तिशाली, केंद्र इतना शक्तिशाली कि कई बार बेल्त से पिताई कर देता है, अब इमेजिन करो केंद्र शक्तिशाली नहीं होता, साधारन होता, और केंद्र कहता चलो भई थोड़ा तुम में लड़ो, तो वो लड़ाई और बढ़ती और किसी दिन कोई घराब घटना सुनाई दे सकती थी, तो केंद्र कैसा होना चाहिए, शक्तिशाली ताकि एकता देश में बनी रहे, तीसरा, देशी रियासतों का अनुभव भी कोई साधारन तो था नहीं, उदर जुनागर अपने हवाबाजी कर रहा था, हैदराबाद मानने को थयार नहीं, कश्मीर अपनी अलग शर्ते लगा रहा था, हमने काई अगली बार ना मिले, इसलिए हमने पहली केंद्र को बहु इकाई होगी, जो सारे निड़ने लेगी, इसलिए भी उन्होंने ऐसा किया, नीतीगत और प्रशाचनिक एक रूप था, उनके ले एक बहुत बड़ा चेलेंज था, देश की विविद्ता में, देश की अलग अलग धर्म जाती में, सब को समान रूप से चीजे उपलब्द कराना, और वो तबी संबव था, जब देश में केंद्र की सरकार मद्बूट हो, तो ये वो कारण है, जिसने क्या करवाया देश में केंद्र को मद्बूत कराया, भारत संग बनाम मुहंमत असलम मामला 2011, भारत की संगिये विवस्ता में,nik राद भी केंद्र के साथ बराबर और वो छोटे भाई है, अतक केंद्र द्वारा अपनी प्रशाशनिक शक्ती का मनमाना प्रयोग नहीं किया जाएगा, केंद्र और राज्य के जो विधाई संबंद है उसमें आर्टीकल 249, ये आर्टीकल 249 ये कहता है कि यदि राज्य सभा को लगे कि कोई राज्य सूची का विशय आज राष्ट के महत्वका हो गया है, तो उस पर राष्ट के महत्वको ध्यान में रखते हुए, लोक सभा या संसद कानून बना सकती है, केंद्रिय महत्वके राज्य सूची वाले विशय पर एक वडश के लिए कानून बनाने की संसद की शक्ती, आर्टीकल 250 कहता ह है, राष्टी आपातकाल में राज्य सूची के विशय पर कानून बनाने की संसद की शक्ती और भारत के किसी भी, अब यहां बड़ा इंट्रेस्टिंग कंसेप, मान लोकी राष्टी आपातकाल लगा हो केरल में, तो उस समय 250 का उप्योग करके, केंद्र सरकार मध्य परद हैं, राष्टी आपातकाल 252, दो या दो से अधिक राज्यों के अनुरोध से, राज्य सूची के विशय पर कानून बनाने की संसत की शक्ती, पट फिर से रिपीट, 252, दो या दो से अधिक राज्य जो मांग कर रहे हैं, उन पर ही कानून लागू होगा, बाकी राज्य अ राज्य की रिक्वेश्ट और 253 में अंतर राष्टिय संधी का दबाव, 253 ये कहता हैं कि किसी अंतर राष्टिय संधी को लागू करने के लिए, किसी अंतर राष्टिय एग्रीमेंट को लागू करने के लिए, राज्य सूची के विशय पर भी केंद्र सरकार कानून बना स लेकिन ऐसा कानून प्रत्यक राज्य को मानना ही पड़ेगा। 252 में राज्यों के पास फ्रीडम थी। इसका उधारन हम ले सकते हैं। जब 2013-2012 में लोकपाल बिल आया था। तो लोकपाल बिल को बड़े आंदोलन के बाद प्रस्तुत करवाया गया। तब केंदर सरकार ने 252 के तहट नहीं लाया। 253 के तहट पूछा गया कि यहां कौन सी अंतरराष्ट यह संदी है तो यहां UN की अंतरराष्ट यह संदी है ब्रष्टाचार निरोध संदी। कि हर एक राष्ट अपने देश में भ्रष्टाचार कम करने की कोशिश करेगा, तो बोले उस संधी को लागू करने के लिए 253 का सहारा लेकर, हम देश के सभी राग्जों को आदेश देते हैं, कि वो अपने यहां पर हम लोकपाल बना रहे हैं, तो वो लोका युक्त बनाएं और सारी कारवाई वैसे ही करते चले, जबकि उस समय विरोध में मतलब BJP विपक्ष में थी तो सुश्मा सौराज ने इसका विरोध किया और कहा कि आपको यदिये कानून बनाना हैं, तो आप 252 के तहद बनाएं, क्योंकि भ्रष्टाचार जैसा विशय राज्य सूची का ह तो राज्यों को आजादी दीजे, जिन राज्यों को आपका कानून पसंद होगा, वो ग्रहन कर लेगा, जिन को नहीं पसंद होगा, वो अपनी अनुसार इसको मोडिफाइड कर पाएगा, लेकिन 253 के तहद राज्य के पास मोडिफिकेशन की वो ताकत नहीं रहती, तो 249 मोका देता है कि राज्य सूची पर एक साल के लिए तुम कानून बनाओ, 250 मोका देता है तुम कानून बनाओ, 250 मोका देता है केंद्र को कि तुम कानून बनाओ, 253 मोका देता है कि तुम कानून बनाओ, तो सीधे तोर पर वही बात हो गई, कि गोलु ने पीला शट पहना और दादा जी ने कहा कि सपेज शट पहन कर आजा, तो हमने कहा भई सारी ताकत अगर केंद्र कोई देनी थी, तो पिर उनका मजाग बनाने के लिए क्यों चुनाव कर रहे हैं, वो विचारे महनत कर रहे हैं, कभी दो करोड, कभी पाँच करोड चल रहा है चक्कर, उससे ज़्यादा बेटर है कि आप ही समाल लो सारा कुछ, तो भारत में ऐसे आरोप लगते रहते हैं, 253 अंतर राष्टिय संदिया कानून का अनूपालन करने के लिए राज्य सूची के विशय पर कानून बनाने की संसत की शक्ति, 254 संवर्थी सूची के किसी विशय पर केंद्र और राज्य के कानून में ठक्रा होने की स्तती में केंद्रिय कानून का प्रभावी होना राज्य विधान मंदल द्वारा बनाये गया कानून विरोत की मात्रा तक शुन्य हो जाएगा, 254 में यदि समवर्ती सूची में संसद और राज्य विधान मंदल कानूनों में गतिरोध हो पर कुछ ऐसे शेत्र है हमारे देश में जो जन जाती है कुछ ऐसे विशेश सववेधन शिल शेत्र है कि उस राज्य का कानून ज्यादा जरूरी है वहाँ पर तो राष्टपती यदि चाहे तो इस 252 के प्रावधान के तहत तकराव जलूर हो रहा है केंद्र और राज्य की बीच में नॉर्मली जीत किसकी होनी चाहिए थी केंद्र की लेकिन राष्टपती कहेगा कि नहीं यहाँ पर आप राज्य का कानून रहने दीजे फिर रिपीट कर दू पारलियामेंटरी सिस्टम में राष्टपती क्या कहेगा जो मंत्री परिशत को लग रहा है तो यदि मंत्री परिशत को लगे कि नहीं वहाँ राज्य का ही कानून रहने दो तो उस शेत्र में राज्य का कानून रह सकता है किन्तु राज्य विधान मंदल कानून को राष्टपती के अनुमती हो, तो राज्य विधान मंदल का कानून ही प्रभावी रहेगा, हाला कि दी संसत चाहे तो राज्य विधान मंदल वा निर्मित इस कानून को संशोधित अत्वा रद कर सकती है, फिर आते हैं केंद्र के प् क्या क्या अधिकार रखता है और राज्य का मुख्य मंत्री और उनका मंत्री परिशत क्या क्या अधिकार रखता है एक ही लाइन में कहें जिन विशयों पर कानून बनाने की ताकत संसत की है उन विशयों पर मन प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत को ताकत है और जिन विशयो पर राज्य विधान सभा को कानून बनाने की ताकत थी, उन पर पुरा प्रशासनिक निडिनए लेने की ताकत भी मुख्य मंत्रियों रून की मंतरी परिषत काउनसील ऑप मिनिस्टर को रहेगी. सविधान में विधाई प्रावधान के तरह प्रशाशने तंबंदों में वर्गी करन किलियर नहीं है, अनुछे 256 में लिखा है कि राज्य कारेपाली का शक्ती का प्रयोग संसदिय कानून के क्रियानवयन के रूप में सहायक है, मतलब ये कहना चाहर है कि भी उन्होंने कानून बनाया, लागू भी वो करेंगे, तो जितने विशय पर कानून बनाने की ताकत इनको है, लागू करने की ताकत भी उनको ही रहेगी, इस प्रकार हो कि वो केंद्रिय कारेपाली का शक्ती में बाधा उत्पन्न ना करे, अब पुलिस ने CBI को ही, तो ये तो खुले तोर पर 256 का क्या है, उलंगन है, राज्य को सौपा के कारियों को राज्य को सौपा जाना, मतलब राज्य सरकार अगर कहें कि हमारे 260 समझोते के द्वारा केंद्रिय कारेपाली का किसी अन्य देश की कारेपाली का शक्ती का प्रयोग 261 समझोते के द्वारा केंद्रिय कारेपाली का अन्य देश, इतना कोई इंपोर्टिन नहीं, राज्य सरकार द्वारा किये गए, सारुजनी कारियों में विश्वास प्रदान किया जाएगा, हाँ, 262, अगर दो राज्यों के बीच में नदी जल विवाद हो जाए, तो उनके लिए नदी जल विवादों के समाधान के लिए संसद को कानून बनाने की विश्वास प्रयों में अभी तक ऐसा कोई मामला नहीं आया है, जिसमें जेस किये जा सकते हो, 262 में एक नदी प्राधी करन बनता है, और वो कैसे नदी जल का बटवारा होगा, इस प्राधी करन में राजनितिग्या लोग नहीं होते, होते हैं, तो 262 को हम चैलेंज कही भी नहीं देंगे, 263 विभिन तना और गतिरो दूर करने के लिए अंतर राज्य परिशद, यह क्या है भई? और 36 गड़ या मध्यप्रदेश, गुजरात और एक तीसरा राज्य ले लिजे, जो तीनों की सीमा में उमें संबंद खराब हुए है, तो उन संबंदों को बहाल करने के लिए कोई नदी का मुद्दा नहीं है, उसके अलावा कोई भी मुद्दा हो, तो वहां इंटर स्टेट काउंसिल बनाई जाएगी, 263 में केवल समझोते, सुलह या फिर एक दूसरे का समनवय करने के लिए बनाई जाती हैं, हमारे देश में ऐसे अंतर राज्य परिशत बनाए गए हैं, लेकिन इसका निर्मान कोन करता है, राश्टपती, तो ये 262, 263 बाकी मत याद रखना, केंद्र राज्य प्रशास्निक संबन 155 राश्टपती के दुआरा, राज्य पाल की नियूक्ती, ये एक बहुत बड़ा विवादा इस्पद है, विवादा इस्पद ये हैं, इसलिए हैं, क्योंकि माना जाता है कि यह गुलामी का प्रतीक है, भैउत जमाने में, वाइस र को राज्य पाल के रूप में पसंद करेंगे, पर अधिकतर बार उनकी सलापर ध्यान नहीं दिया जाता और केंद्र सरकार अपनी मर्जी से उनके उपर राज्य पाल को थोप देती है, जगडे वहाँ ज्यादा बढ़ जाते जहां दूसरी पार्टी की सरकार, जैसे 26 जन्वरी हुआ था, 26 जन्वरी में नियम ये होता है, कि जो राज्य का सवेधानिक प्रमूख है, वह सलामी देगा, तो उसके साथ कोन होना चाहिए, मुख्य मंत्री, तमिल नाडू की सरकार ने नयाई नियम कर लिया, उधर राज्य पाल तिरंगा को सलामी दे रहा है, औ कि इसका तो कई वर्णन है नहीं, कि ये क्या होगा, ये प्रम्परा है, तो ये किस बात को दर्शारा है, कि हमारे देश में राज्यों में चुनी हुई सरकार और राज्य पाल के बीच में रिलेशन ठीक नहीं है, तो ये एक तरीके का सवेधन शिल मुद्दा है, इस पर भ और ऐसे सिचुएशन में 365 के माध्यम से ये पता चलेगा कि 356 लगेगा, तो ये एक ऐसे रिलेशन है, जिस पर थोड़े बहुत जगडे चलते रहते हैं, तो पहला था हमारा कौन से संबन? विधाय, जिसमें कानून बनाने की क्रियालिटी, दूसरा है एड्मिनिस्टेटि 263, 155 और 365 ये चार थोड़े एड्मिनिस्टेटिव रिलेशन ध्यान देना, अब आते हैं, पाइनेशियल रिलेशन, इसमें काफी ज्यादा विवाद भी रहते हैं, और काफी ज्यादा प्रॉबलम भी रहती है, तो सवाल इसमें बनने की संभावनाएं ज्यादा रहती है, सबसे बले तो 266, लोक लेखा पब्लिक अकाउंट, पब्लिक अकाउंट मतलब एक तरीके के संचित निदी कंसुलिडेट फंड और एक लोक लेखा अकाउंट की बात आती है, 267, केंद्र सरकार प्रतेक राज्य सरकार के लिए क्या बनाएगा, आकस्मिक और केंद्र का भी खुद का अपना एक कंटिंजेंसी फंड रहेगा, 268, इस स्टाम शुल्क केंद्र द्वारा लगाया वसूला जाएगा, किन्तु संबंधित राज्य को तोपा जाता है, देखो, स्टाम ड्यूटी जो है, आपने देखे होंगे, जब भी स्टाम पेपर आते तो भारत सरकार किसी राज्य सरकार का नाम नहीं होता, उसको पूरी तरह से केंद्र सरकार लागू करेगी, केंद्र सरकार वसूल करेगी, लेकिन जिस राज्य का जितना हिस्सा है, वो पूरा उसे देना है, वहां किसी बटवारे की बातचित नहीं है, आर्टिकल 269, वस्टूओ के क्रय व तर राज्ये व्यापार में GST केंद्र सरकार लगाएगी, वसुले गए धन को केंद्रो राज्य जियस्टी, काउंसिल के द्वारा निर्धारित व्यवस्ता के अनुसार आपस में बाटा जाएगा, तो 269, किसका निर्मान, और क्या बात के लिए, GST के इंपल सा, GST के बटव के लिए, थोड़ा सा शौर्ट में बता दू कि GST तीन होता है, IGST, CGST, SGST, याद एक चीज और रख लेंगे, कि यहां पर जो CGST है, उसका कोई बटवारा नहीं, C का मतलब केंद्र सरकार का पैसा, SGST मतलब स्टेट GST, वो राज्य में चला जाएगा, बटवारा किसका होगा रियल में, IGST का, और IGST उन जगहों पर आजाएगा, जहां केंद्र के साथ साथ मिनीमम दो राज्य आजाए, जैसे इसको अगर एक उधारन ले, इमान लीजे कि दिल्ली में एक बहुत बड़ा मॉल है, वहां पर कोई भी यूपी का मेरट वाला विक्ति टीवी खरिद ने आया, तो वहां पर वह खरीद कहां से रहा है, दिल्ली से, तो दिल्ली की सरकार को उसे GST देना चाहिए, लेकिन खरिदने वाला विक्ति कहां पहुचाने के लिए कह रहा है, मेरट में, तो वह तो कंज्यूम कहां हो रहा है, मेरट में, तो यूपी वाली सरकार कहेगी कि इ केचने वाला तो हमारा है, और केंद्र सरकार तो खड़ी है, वो कहेगी तुम लो कुछ भी लेकिन मेरा हिस्सा तो रहेगा, बस यह तकलीप एक चीज की है, और वो यह है, जिसने टीवी बनाया, उसको कुछ नहीं, वो साइड में खड़ा है, तुमें कुछ मिलने वाला नही इसलिए सबसे ज्यादा GST की हानी महरास्ट की सरकार को हुई, क्योंकि महरास्ट में मेनिफेक्चरिंग हब कंजम्शन से भी ज्यादा है, तो मेनिफेक्चरिंग वालों को कोई बेनिफिट नहीं, बेनिफिट या तो बेचने वाले को, या कंजम्शन करने वाले को, तो ऐस इसी situation में IGST लगेगा, अगर दिल्ली की दुकान से दिल्ली का वेक्ती खरिता तो, दो हो जाते, SGST और CGST, केंद्र सरकार का और राज्य सरकार का, तो GST 269 एक काउंसिल जो निर्ने लेगी, वो रियल में किस GST का निर्ने लेती है, इंटीग्रेटेट GST का, संगसूची के से सभीकर केंद्र द्वारा लगाए वसुले जाएंगे और वित्त आयोग की सिपारिश की अनुसार केंद्र और राज्य आपस में बाट लेंगे, तो फाइनेंस कमीशन क्या GST में निर्ने लेता है, बाकी सरकार केंद्र सरकार राज् देगी, वह अनुदान कितना किस कराज्य को मिलेगा उसका निर्ने फाइनेंस कमीशन लेगा, लेकिन GST का क्लासिविकेशन केवल, GST काउंसिल ही करेगी, जैसा वो सोचेगा उसके अकॉर्डिंग, 271 संसत को सर्चाज लगाने की शक्ति जो GST के अलावा, 273 केंद्र सरकार अब देखना, ये जो चीजे थी, उत जमाने में बड़ी फेमस थी, जूट का जो एक्सपोर्ट होगा, उस एक्सपोर्ट पर जो टेक्स वसूला जाएगा, केंद्र सरकार से कहां गया था कि वो धनराशी आप पूरी तरह से किसको सौब दोगे, जूट उतपादक राज्य अब इसका कोई इतना लेना देना, अब उतना जूट से कई ज्यादास एक्सपोर्ट चीजे होने लग गई है, राज्य के वित्ती हितों को प्रभावित करने वाले किसी भी विधेक को संसद में लाने से पुर्व राष्टपती की अनुमती लेने होगी, देगो फिर से, भ इना अनुमती के वाद चल रही हैं, तो वो तो कोई प्राइवेट विक्ती भी लेकर आ सकता है, हमने का नहीं, वहां तो केवल किसकी अनुमती लगेगी पैसो में, जिसकी कारेपाली का वही खर्चा करें, बाकि किसी को खर्चा करने की अनुमती नहीं रहेगी, और 282 लोग कल्यानकारी गतिविधी के लिए राज्यो को मिलने वाला अनुदान, 275 और 282 में वैसे भी बहुत ही जगडे रहे हैं, तो फिर रिपीट कर दूँ मैं, इसमें अगर आपको याद रखना है, फाइनेंश रिलेशन में, तो मेरे इसाफ से 269 से शुरू करिए, ये दो तो बिल्कुल बजट में चर्चाय होती रहती है, 269 और 270 पर आईए, 271, 273 इसको खतम कर दीजे, सीधा 282 पर ध्यान देना, हाँ, इनपु्ट टैक्स करेडिट क्या होता है, ये तुम गलत जगर चले गया हो, इनपुट टैक्स करेडिट का कमतलब होता है, जो टेक्स का धेने वाला व्यक्ती है, बतलब मानलो मै टेक्स पेबर हूँ, तो मैंने अगर अपना जीएष्ट मुझे एachen जाए, मानलो मेरा तो उसका GST में पे कड़ चुका हूँ, बीस अजार रुपय का, तो अब मेरी तरफ कितनी जिम्मेदारी रही, एक लाक असी की, फिर मैंने का कि वो बीस अजार मेरा इन्पुट है, ये इन्पुट वर्ड है, राज्यो का इन्पुट, इन्पुट कुछ नहीं होता है, व्यक पिछले साल आया था और अब गले अगसार यही सेम लाया, तो उसमें का दिक्कत है, भई वो तो बजट जब पेश कर रहे है, तो वो संशोधित करके लाये, एज इज लाये, वो विधान सभा की जिम्मेदारी है, वो तो उसकी नहितिकता है कि वो कितना बेटर काम कर रहा ह किसकी बजट से राज्यपाल से जो अनुमति ली जारी हो तो उनको सला देगा ना कि अनुमति दो इस पर हाँ, अगर मानलो ऐसा हो जाए, देखो जनरली ऐसा नहीं है, देखो अगर ऐसा हुआ, तो जैसे जो चल रही बात्चित, वो आपातकाल जैसी बात फिर आ जाएगी फिर राज्यपाल शिकायत कर देगा 365 के तहट कि यहाँ पर कुछ ठीक नहीं चला, तो जहाँ पर भी विरोधी पार्टी आए वहाँ, चली रहा है, इस तरीके के माहोल हो ही रहे हैं, पर मुझे जितना लगता है कि नहीं, थोड़ी परीपकवता दिखाएंगे राज्यपा अनुदान, ग्रांड्स कितना मिलना चाहिए, कोन बनाएगा राष्टपती, कितने समय के लिए, मेन काम होगा केंद्रो राज्य के मध्य वित्य संबंदों के निरधारने तु सुझाओ, तथा केंद्रो राज्य के मध्य करों के वित्रन के संबंद में सुझाओ देना, एक अध्यक्ष होगा, चार मिंबर होंगे, सिफारिशे कैसी हैं, केवल सलहकारी, एडवाइजरी हैं, कंपलसरी, हाँ, लेकिन फाइनेंशल कमीशन एक कॉंस्टिटूशनल बॉड़ी है, यदि उसके निर्णई को कोई केंद्र सरकार बदल रही या मना कर रही हैं, तो संसद में उसे explain करना पड़ेगा, वितायोग अपनी रिपोर्ट किसको सोपेगा, और राश्टपती उसे संसद के सामने कारेपालिका की मदद से रखेगा, तो ये हैं केंद्र और राज्य के बीच में संबंध जिसके बारे में हमने तीन प्रकार की बात्चित कही हैं, ज्यादा कारेपालिका, आज सबसे बड़ा जो हैं, यही दो चीजे हैं, ये अगर टाइम पे कवर हुई, तो फिर बाकी में कुछ ज्यादा समय लगने वाला नहीं है, अब हमारा जो ब्रेक होगा वो तब होगा जब संग और राज्य की विधाई का खतम होगी, तब तक शुरुवा साधारन भाषा में, साधारन भाषा में काम करने वाले का मतलब क्या होगा, कानूनों को लागू करने वाले, और अगर बहुत सिंपल कहें, तो केंद्र में प्रधान मंत्री सहीद, मंत्री परिषद, और राज्य में मुख्य मंत्री सहीद, मंत्री परिषद, जो भी काउंस सिंपल सी बात रहे कि, भाग पाँच में ये चैप्टर पाचवा, पहला चैप्टर हो गया है, दूसरा हो गया है, तीसरा, चउथा, चउथा, ए, फिर अमने अभी चैप्टर कमप्लीट किया, ग्यारा ओर बारह, कल कमप्लीट बीस, आठरा भी खत्म हो गया है, अब हम आ र और इसमें बाथचीत है केंद्र की कार्यपाली का, सवाल है कि केंद्र में कार्यपाली का कितने टाइप की हैं? दो प्रकाथ, पारलियामेंटरी सिस्टम, नाममात्र की और व्स्तविक्ट क ऐक कहलाती हैं? डी फैक्टो और एक कहलाती हैं दी जुरे वास्तविक कार्यपालिका मतलब प्रधान मंत्री और उनका मंत्री परिशत काउंसील ओप मिनिस्टर और नाम मातर की प्रेसिडेंट हमारे संकी कार्यपालिका में कोन-कोन आएगा राश्टपती उपराश्टपती प्राइमिनिस्टर काउंसिल ओप मिनिस्टर तोरनी जन्रल ओप इंडिया और सी ए जी जिसे हम कम्ट्रोलर संग की कार्य पालिका के लोग हैं ये सभी एक एक हैं ये लोग भीड में रहेंगे इसलिए इनका नाम है काउंसिल सबसे बहले तो हमारे आर्टिकल बावन इकावन में क्या था अंतर राष्टिय शान्ति राष्ट पती होगा त्रेपन में संग की कार्य पाली का शक्त राष्ट पती का निर्वाचक मंडल होगा मतलब तुनाव करवाये जो जाएंगे वो एक पर्टिकुलर लोगों के ग्रुप से ही पर्टिकुलर ग्रुप के लोगों से मतदान करवाया जाएगा उसका नाम रखेंगे निर्वाचक मंडल इलेक्टोरल कॉलेज इलेक्टोरल कॉलेज आर्टिकल पच्पन राष्ट पती के निर्वाचन की में थड़ क्योंकि थोड़ी जटिल है तो उसका भी वर्नन 52 में कहां भारत का राष्ट पती 53 में कहां उनी के पास पूरी ताकत 54 में कहां है कि वहां निर्वाचक मंडल 55 में मैं थड़ दे दी कि मैं थड़ कैसी रहेगी राष्ट पती का निर्वाचक मंडल मतलब उस इलेक्टोरल कॉलेज में कोन-कोन रहेगा संसद के दोनो सदन के इलेक्टेट मिंबर केवल केवल निर्वाचित सदस्य राज्यों की विधान सभाओ के केवल दिल्ली और पदुचेरी विधान सभाओ के निर्वाचित यहां बड़ी बात अभी जम्मो एन कश्मीर को शामिल वहाँ विधान सभाओ है लेकिन अभी उसका निर्वाचित जो संचोधन जरूरी है इसमें फिर आगे बढ़ेंगे जम्मो कश्मीर में भी विधान सभाओ किन तो अभी तक इस संबन में आर्टीकल 54 में संचोधन नहीं हुआ है और इसलिए इस बार थोड़े सीट मतलब वोट जो थे वो कम हो गये थे अब आईए जरा देखते हैं कि एक विधायक एक सांसद कैसे मतदान करता है याद रखेंगे राष्ट पती की चुनाव में हर एक व्यक्ती का वोट एक नहीं है एक व्यक्ती एक वोट का प्रावधान नहीं है बलकि हर राव्यक्ती के वोट का एक अलग-अलग व्याल्यू एक राज्य से जुड़ेवे सभी विधान सभा के सदस्यों के वोट बराबर हैं, लेकिन उस दूसरे राज्य के साथ compare करें, तो दूसरे विधान सभा के मेंबर के साथ उसका value अलग हो जाता है, तो पहले एक विधायक का value देखते हैं, कि हां कहेगा, तो क्या माना जाएगा, सबसे पहले तो अगर विधायक का निकालना है, तो राज्य की कुल जन संख्या, डिवाइड, राज्य विधान सभा के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या, और डिवाइड कर लेंगे हजार से, हजार से डिवाइड दो कारणों से किया, पहला तो सिंप्लिफिकेशन थ संसद की एक स्दस्य की value राजय के विधान सभा किसी भी स्दसय की value से कम ना हो, अगर हजार से डिवाइड ना करो, तो विधान सभा के सदस्य की वोट value संसदों के वोट value से तो बहुत ज्यादा निकल सकती है। दूसरा, संसद का मत कैसे निकाला जाएगा, देश के जितने भी विधायकों की वैल्यू आएगी, उसको डिवाइट करेंगे संसद के दोनों सदन के कुल निर्वाचित लोग, 543, 238, 245, 233, यही है ना लोक सबाव राज्याजबा में? तो 786, तो जैसे समझ लीजे यहाँ पर, प्रेसिडेंशल इलेक्षन में MLA का जो वोट होगा, टोटल पापुलेशन डिवाइड बाइड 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 थाउजन, यहाँ टोटल नमबर आप वोट्स आप असाइन टू MLA डिवाइड बाइड बाइड बा 4033, बट टोटल Mp का वोट वेल्यू पाँच हजार, पाँच लाक तिरतालीस अजार दोसो और पाँच लाक तिरतालीस अजार दोसो इकतीस, और इसके आधार पर जिसको भी इस टोटल वेल्यू का आधा, प्लस वन मिल जाएं, वो मान लिया जाएगा कि क्या बन गया, कर रहा हूँ, थोड़ा कठिन कंसेप्ट है, राष्टपती के इलेक्षन में भाग लेने वाले लोग केवल Mp और Mla है, वो भी निर्वाचित, ठीक है, दूसरा, हर व्यक्ती के वोट की वेल्यू इक्वल नहीं है, यहां तक कि एक राज्य के Mla और दूसरे राज्य के Mla के वोट की वेल्यू भी अलग-अलग है, यहां तक कि एक Mp, एक राज्य का Mla और दूसरे राज्य के Mla तीनो के वोट की वेल्यू अलग-अलग है, लेकिन यह कन्पम है कि एक राज्य के जितने Mla है, तब के वोट की वेल्यू स्थेम है, लेकिन एक व्यक्ती एक वोट नहीं है वोट निकालने का तरीका ये फार्मोले है जिसमें हमने सांसदों के वोट की वैल्यू देखी वहाँ हजार से डिवाइड नहीं करना है लेकिन MLA में क्योंकि जंसन क्या ली जाती है तो वहाँ हजार से डिवाइड करके सिंप्लिफाय करना है इन दो मकसद के बेसिज पर वोटों का गिंती किया जाएगा किसी को भी राष्ट्रपती बनना है तो इन टोटल वोट का आधा प्लस वन मिलना चाहिए बढ़ यहां एकोड शब्दा आता है एकल संक्रमनिय पद्दती सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या है भई सिंपल सी बात समझे जितने प्रत्याशी लोग उत्रेंगे मान लेते हैं कि पाँच प्रत्याशी उत्रे हैं जिनका नाम है A, B, T, D, E हर व्यक्ति को यह कागज मिला है कागज मशीन नहीं और हर व्यक्ति उ मेरी पहली प्रायरिटी D है, दूसरी प्रायरिटी B है, तीसरी प्रायरिटी A है, चौथी प्रायरिटी E है और पाँचवी प्रायरिटी C है, अब पहली प्रायरिटी का मतलब है गिने जाए पहली प्रायरिटी को ही, तो सबसे पहले पहली प्रायरिटी गिनी गई, कि D की कितने लोगों ने कही, मान लेते हैं कि ये एक एक वोट पकड़ो अभिया, मान लेते D को पहली प्राइरिटी 40% लोगों ने कहा है, फिर C को पहली प्राइरिटी 12% लोगों ने कहा, D को, B को पहली priority 15% लोगों ने कहा, E को पहली priority 2% लोगों ने कहा, और A को पहली priority कितना बच गया, 47, 39, 31, 31% लोगों ने A को पहली priority कहा, क्या कोई भी 50% प्लस 1 प्राप्त कर पाया, तो क्या चुनाव रद्ध कर दे, नहीं, नॉर्मल चुनाव होते अगर ये तो, D जीत चुका था, नॉर्मल में, पर ये चुनाव कोन से है, राष्टबदी, हमने का, भई, D अभी जीता नहीं है, सबसे खराब हालत किसकी है, जिसको पहली priority दे गई, इसके सारे कागज निकालो, और चेक करो कि इसकी दूसरी priority कोन है, मान लो जितने भी लोगों ने E को पहली priority लिखा था, सारों ने, मान लेते हैं, दूसरी priority D को दी थी, तो ये सारे वोट ट्रांसपर हो गए, किसके पास, अब D के पास कितने आ गए, इसे कहेंगे second round की गिंती, जनरली होती नहीं, एक ही बार हुई है, तो अभी क्या D जीत गया, अभी भी प्रॉबलम है, अब किसके सबसे कम है, केवल कितने हैं, बार आ पड़ से, सी को जितने लोगों ने पहली priority दीती, चेक करो, दूसरी priority कितने लोगों ने दी है, और मान लिजे कि 9% लोगों ने दूसरी priority D को दी थी, तो सारे वोट ट्रांसपर कर दिये किसको, और अब फाइनली तय हो गया कि D जी दिया, अब गेम बिगड सकता था, मान लिजे पूरे 12 इधर चले गये, कल्पना करे, तो दूसरे तीसरे round की गिंती में तो 43 और इधर, अब टक कर फिर काटे की शुरू हो गए, फिर अब किसकी बारी है, अब मेन है ये B किस ओर जुकेगा, किस ओर जुकेगा मतलब इसके सारे कागज निकाले जाएंगे, पहली प्रायरिटी वालों को जीरो कर दिया, तेकंड प्रायरिटी किनको दिये इन महोदयों ने, वोट ट्रांस कि ज्यादा कठीन आपको लगेगी, सबसे अदबूत बात तो ये हैं कि विधाय को भी नहीं पता हैं कि यहां फाइनली गिंती कैसे, वो केवल इलेक्शन, कमेशन और कुछ मेंबर आप पारलियामेंट के लोग बेहतर तरीके से जानते हैं, फिर है राष्टपती के निरव नित सदस्य भाग नहीं लेंगे और राज्य विधान परिशद के हैं, तो राष्टपती के निरवाचन में ये लोग भाग नहीं लेते हैं, राष्टपती के निरवाचन में अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्दती, जो MLA के वोट का वेल्यू हैं, वो इसको दर्शारा एकल संक्रमनियमत पद्दती, जो मैंने अभी आपको समझाया, और गुप्त मतदान, मतलब किसी को पता न चले कि किसने किसको वोट दिया, इसलिए यहां इस बार हमारे राष्टपती के लिए दूसरे केंडिड राये थे, दूसरे केंडिड कोन थे, एक तो यश्वन सिना अजिने एक वीडियो जारी किया था, और उने कहा था एक भाव पुरुवक, कि अधि आपको लगता है कि देश को बचाना है, यदि आपको लगता है कि राष्ट के लिए इस समय एक बेहतर राष्टपती की ज़रुवत है, तो आप मुझे वोट दीए, आप किस पार्टी स 7 में लिखा है कि राष्टपती के लिए पुन्ह पात्रता होना अर्थात एक व्यक्ति कितनी बार भी अमेरिका हो या कई सारे देशों में राष्टपती कितनी बार बन सकते हैं, लेकिन यहां कह दिया है कितनी भी बार, 58 राष्टपती के लिए क्या होना चाहिए, पहले त इसी भी देश में, बृतेन में, राष्टपती या प्रधान मंत्री का पद जो भी व्यक्ति प्राप्त करेगा, वो नागरीक तो होगा, लेकिन वो नागरीक्ता जन्म वाली ही चलेगी, किसी प्रकार से ग्रहन की हुई, नहीं, हमारे यहां ऐसा कोई प्रावधान, तो क्या ह सोन्या गांधी जी राष्टपती बन सकती है कि नहीं, ग्यारेंटेट, क्योंकि वो भारत की अब नागरीक है, क्या अक्षय कुमार बन सकते हैं, नहीं, क्योंकि वो भारत के नागरीक नहीं है, तो 35 वर्ष की आयू, मेरी हो चुकी है, लोकसभा का सदस्य चुने जाने की, ये स्टार, ये कन्फ्यूज मत होना, संसत का सदस्य नहीं, लोकसभा का सदस्य और लाभ का पद, सादारन भाशा में लाभ का पद मतलब कोई सरकारी नोकरी ना हो, मेरे पास कोई सरकारी नोकरी भी नहीं है, लाभ का पद यदि हुआ भी, तो माना जाता है कि चुनने के जाहिए 35 साल की उम्र लोकसभा का मेंबर और लाब के पद पर ना हो, राष्टपती के पद की अयोग्यता मतलब हटाया कब जा सकता है, मानसिक दिवालिया, मतलब दिमाग अब काम नहीं कर रहा है, लाब का पद धारन किया हो, संसत द्वारा बनाये गए किसी कानून के अधीन, बाद में पता चला हो कि वो विक्ती तो क्राइटेरिया पूरा करता ही नहीं, बाद में पता चला कि दस्वी की माक्षित निकाली, तो डेट आप बर्त दस्वी के अकॉर्डिंग अभी उमर 29 साल की हो रही थी, और राष्ट बन गया तो डिस्कॉलिभाय कर दिया जाएगा, ओफिस और प्रॉफिट नहीं है, हमारे यहां पर इसलिए रखा गया है ताकि थोड़ा सा भ्रष्टाचार कम हो सके, राष्ट्रपती के निर्वाचन में उम्मिद्वारी है तू, पचास प्रपोजर चाहिए, मतलब लोग कौन से पचास प्रपोजर, जो निर्वाचन मंदल का मेंबर है, तो आप पचास लोगों को ले जाओंगा मैं, कौन से पचास लोग चाहिए, जो MLA या MP थे, प्रस्ताव को कम से कम पचास लोगों ने सपोर्ट किया हो, मतलब बिना सव लोगों के आप अपना नॉमिनेशन भी नहीं कर सकते, प्रस्ताव क समर्थक राष्टपती के निर्वाचन मंदल का हिस्सा होंगे, एक मतदाता एक स्यदिक उम्मिद्वार के नामांकन का प्रस्ताव या समर्थन नहीं कर सकता, आर्टीकल इकत्तर राष्टपती के निर्वाचन में यदी कोई प्रॉब्लम तो पहले इसकी सुनवाई, इलेक्षन कमीशन करता था, फिर संशोधन करके किया गया कि नहीं, केवल और केवल, आर्टीकल 7.1.4 में प्रावधान किया है कि राष्टपती का निर्वाचक मंडल में किसी भी प्रकार की रिक्ती होने के कारण, राष्टपती के निर्वाचन को अवेद घोशिद, मतलब इसको समझना, मान लेते हैं कि निर्वाचक मंडल में राज्य विधानसबा के मेंबर और केंद्र के मेंबर थे, पर कल्पना करिये कि किसी राज्य की विधानसबा उस समय भंग थी, जिस समय चुनाव हुए, तो वो राज्य की सरकार सुप्रिम कोट में इस बात से नहीं चली जाएगी, कि हमें तो मतदान करने का अधिकार नहीं मिला, आपने कैसे राष्टप चुनाव कर लिये, तो वहां आप राष्टपती चुनाव को भंग नहीं कर सकते, मतलब इमेजिन करिये कि इस समय जब मुर्मुजी का चुनाव हुए, तो उस समय जम्मु कश्मीर का अभी प्रावधान आया ही नहीं, तो जम्मु कश्मीर के लोग या जम्मु कश्मीर का क को इस नेता इसे चैलेंज नहीं दे सकता कि आपने ये चुनाव कैसे कर लिये, तो ये 11 सविदान संचुदन 1960 में किया गया, सुप्रिम कोट ने डॉक्टर खरे बना भारतिय निर्वाचन आयोग के मामले में निड़ने दिया, कि रास्टपती के निर्वाचन को किसी नेयले म में चुनोती उसी व्यक्ती के द्वारा दी जा सकती है, जो रास्टपती के इलेक्ट्रोलर कॉलेज का हिस्सा है, कोई आयरा गयरा कहना देना कि मैं चैलेंज करता हूँ, चैलेंज केवल वही करेंगे जो या तो MP या MLA है, वापिस आर्टीकल 52 पर आते एक बार फिर रिप पन के पास, 54 कहेगा कि एक निर्वाचक मंडल, 55 कहेगा कि निर्वाचन का तरीका, 55 कहेगा मैथड, 56 कहेगा अर्राष्टवधी का निर्वाचन में कोन-कोन भाग लेंगे, मैथड क्या होगा, वेल्यू क्या होगी, कोन भाग नहीं लेता है, और उन्हें इस मैथड से निक मेरे इसाब से तो महाभियोग का वर्णन किया है। 56 में लिखा है। 61 में मैथड है और 56 में बोला गया है। यही है ना। 55 में पदाओदी है। और 56 में कार्यकाल। नहीं 55 मताओदी है। क्या है। मैं थड है। और 56 में पदाओदी और पद से हटाने का वर्णन भी है। पतलबस पद से हटाने की बात है। वर्णन नहीं है। वर्णन 61 में आएगा। फिर है 57 पुनह चुनने का मौका। 58 कंडीशन्स क्या क्या रहेगी। 59 किस बेसिस पर उन्हें हटाया जा सकता है। और साती सात कुछ बातों का वर्णन। 71 राष्टपती के निर्वाचन का कोई भी जगडा केवल सुप्रीम कोट। और इसमें कह दिया कि इस बात के आधार पर आप चेलेंज नहीं करोगे। खरे साप के मामले में सुप्रीम कोट ने कहा कि निर्णने केवल और केवल जो चेलेंज देने वाला है। वो कही न कही इलेक्ट्रोलर कॉलेज का व्यक्ती ही होगा। फिर है साथ मुख्य नयाधिश द्वारा राष्टपती को शपत। मतलब राष्टपती को शपत दिलाते हैं चीप जस्टिस। और चीप जस्टिस को शपत दिलाते हैं राष्टपती। दोनों एक दूसरे को, ऐसा एक दूसरे वाला खेल आता है, तियाग पत्र में, और डिप्टी स्पीकर में, ठीक है, वापिस आईये, तो यहां मुख्यनैदिश राष्ट्रपती को शपत दिलाएगा और राष्ट्रपती मुख्यनैदिश को अगर नया बनता है तो, मुख्य नयादिश के अनुपस्तिती में सुप्रीम कोट का कोई भी सीनियर जज, 62 राष्टपती का निर्वाचन, वर्तमान राष्टपती के कार्यकाल पूरे होने से पहले, अभी तक हमारे जो राष्टपती कम्प्लीट कार्यकाल हो चुके जिनके 7 और 7, 14, 15 पर हैं, द्रोपदी मुर्मुजी जोकी पंद्रवी राष्टपती सबसे पहले, राजेंद्र प्रसाद, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जाकिर हुसेन, वीवीगिरी, फकरुद्दिन अली एहमत, नीलम संजीव रेड़ी, ज्यानी जेल सिंग, रामा स्वामी, वेंकेट रमन, शंकर दयाल शर्मा, के आर नारायनन, अब्दुल कलाम, प्रतीबा पाटिल, प्रनम मुखड़ जी, रामनात कोविल, और अब, एक ट्रिक्स होती थी, किसी को याद है, राधा की, राजू की, राधा, जाकर गिरी, जाकर गिरी, पकरुद्दीन, रेड़ी की, जेल, ज्यानी जेल सिंग तक तो पूचा भी, फिर, तब, आर, शंकर, नारायन की कलम से, कलम से, प्रतीबा निकली, निकली, प्रकट्वी प्रनब, प्रतीबा प्रकट्वी, एक तो मुझे राधा, कि यहां तक तो मैं करूद में कि अच्छाइब के भाद तु लाइन पूरी आजायएं. में तो है, इस रुषर्वात के जयनि जयल सिंहा मैं कहूँगा शंकर दयार्श्रमा तक याद आजाएं. तो राजू की राधा जाकर गिरी फकरुद्दीन रेडडी की जेल में तब आड शंकर नारायन की कलम से प्रतीभा प्रकट हुई कोविंद मुर्मुजी की। तो इसे याद रखेगा आप लोग, इसमें मैं बता दू कि अबजेक्टिव सवाल तो PCS की बात करें, लेकिन में सांसर राइटिंग में कई बार लिखना पड़ता है कि इन राष्टपती के कार्यकाल थे, इन प्रधान मंत्री और इन राष्टपती के जगडे थे, तो हमें याद आना चाहिए, तो अब हम बात करें, दुरोपदी मुर्मुजी के बारे में, जन महें 20 जून 1958, उडिसा के मयूर भंजिले के बैदापोसी गाव में, राजनिती में आने से पहले एक सामान्य कलरकोर, शिक्षी का हमारे विकल बढ़ रहे है, जारखंड राज्य के रा जनकालिक राज्यपाल बनने वाली पहली जन जाती, संथाल जन जाती की महिला, 2007 में उडिसा विधान सबाद्वारा, सर्वश्रेष्ट विधायक के रूप में निलकंट पुरसकार से सम्माने, मोटे तोर पर कहें, तो पहली भारत की जन जाती महिला राष्ट्रपती, महिल राष्ट्रपती को पद हटाने का महाभियोग, जिसका टोटल वर्नन आर्टीकल, आर्टीकल 56 में लिखा है कि राष्ट्रपती को पद से हटाने के लिए महाभियोग का प्रावधान, लेकिन एक मात्र आधार, अमेरिका के राष्ट्रपती को पद से हटाने के आधार कई सा लेकिन यहां आधार केवल एक है, क्योंकि वो वास्तविक है और यह नाम मात्र के है, 61 में बताया है, महाभियोग की प्रक्रिया, इंपिच्मेंड की प्रोसेस, सदन के कुल सदस्यों के दो तिहाई, मतलब वर्ड यूज करेंगे, इस स्पेशल मेजोरिटी से अलग अलग प् पुर्व लिखित सूचना, महाभियोग का प्रस्ताव संसत के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि लाने का मतलब इजी हो जाएगा, महाभियोग का प्रस्ताव लाने के लिए उस सदन के कम से कम 25 परसेन या एक चवथाई लोगों ने हामी भरी हो, सं अलग-अलग प्रस्ताव पारित कर राष्ट पती को पद से हटाया जा सकता, यहां मैं एक और बात बता दू कि दो ती हाई बहुमत मतलब सदन के कुल सदस्यों का उपस्तित का नहीं नहीं, तो पता चल रहा है उपस्तित के रूप में राज्य जबा में सव थे, तो दो त तालिस के दो ती हाई पर फोकस रहेगा, इस्पेशल मेजोरिटी रहेगी, तो फिर से रिपीट कर देते हैं, फिप्टी सिक्स में क्या लिखा हैं, कार्यकाल और पद से समय से पुरू हटाने की बात, और शिक्ष्टीवन में महाभ्योग का पूरा वर्धन, फिर से देख लिजे बावन में राष्टपती होगा, त्रेपन में सारी शक्तिया उनमें निहीत होगी, चववन में एक इलेक्ट्रोलर कॉलेज बनेगा, पच्पन में उनकी मेथड, कार्यकाल और उसका आधार, फिप्टी सेवन में पुन नियुक्ती की बातचीत, अठ्थावन में उन की कंडिशन्स क्या क्या रहेगे, फिर सिक्ष्टी पर आईए डाइरेग, शपत कसमे वादे साथ में, इक सट में पूरी महाभियोग की प्रक्रिया, और सेवन टी वन में लिखा हुआ है, कि कोई भी अगर खाली रहे, चैलेंज करने के लिए आपको केवल और केवल सुप् 21.4 कहता है, खाली भी रहा तो आप चैलेंज नहीं कर सकते, और एक मामला है कि चैलेंज भी करेगा तो केवल कोई इलेक्टरल कॉलेज का व्यक्ति है, क्लियर है बाते हैं, अब हम आते हैं इसमें राष्टपती की पावर, राष्टपती की बहुत सारी शक्तिया हैं, पहली बार पढ़ते हैं, अभी मास्टर कह रहा था कि राष्टपती नाम मातर का, और पावर की तो लिस्ट भरके रख दी हैं, तो राष्टपती इन सभी शक्तियों का उपयोग, मंत्री परिशत की सलह के अनुसार ही करेंगे, मतलब रियल में शक्ति किनके बास हैं, केवल केवल वह उच शक्ति को अपने नाम से जारी करेंगे, मतलब वास्तविक जिम्मेदार व्यक्ति है, काउंसिल आप मिनिश्ट्री के साथ प्रधान मंतरी है, और यह केवल नाम मातर के है, देखो इसको बड़ा सिंपल प्रेक्टिकल उधारन बता रहा हूं, आप अपने आपको पता चला कि मामला ही कुछ और है, वहां पर बस पुरुष हा भर रहा है बाहर, पर हा का जवाब अंदर पहले ही आ, चुका था, तो हम इसको कहेंगे कि यह पारलियामेंटरी सिस्टम है, पर आपको लगे कि नहीं, सच में वही निड़ने ले रहे ते और वही बोलत तो बात तय हो गए कि वह प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, हमारे समाज में बहुत आसानी से मिल जाएंगे, कि हमारे समाज में दिखता कुछ और है, होता कुछ और है, समझ जाओ पारलियामेंटरी सिस्टम, और दूसरा प्रेसिडेंशियल जो दिखा, वही हो रहा है, प्रे और वही सारे जगडे हैं, पारलियामेंटरी सिस्टम में कई बार जगडे नहीं मिलेंगे, कॉडिनेशन अच्छा है, जहां पर इसने ज्यादा है, वहां पारलियामेंटरी सिस्टम है, और जहां इसने कम है, वहां प्रेसिडेंटरी सिस्टम ही होगा, यह इस बात से सबसे ब और निर्णाय सोच समझ के लेते, लेकिन तय हो जाता है कि निर्णाय तो उनको ही लेना है, जैसे मैं आपको चोटी सी बात उधारत भी बता रहा हूँ, बच्पन के दिनियात करिये, तो महिला सशक्तिकरन वाले विरोध करेंगे, कहानी ऐसी है कि छुटियों का दिन था, चा बड़े खुछ थे कि दादा दादी के घर इस बार जाने का मोका होगा, पर जब सुभ पैकिंग वी, तो पिताजी ने कहाँ कि चलो देरी हो रही है, ना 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 वेट कर रहे है, तो समझ जाओ कि ये व्यवस्ता कौन सी थे, पारलियमेंट्री, जहां पर बाते कुछ और ये पारलियमेंट्री सिस्टम का बेस्ट उधारन है, तो वापिस आईए शक्ति ओपर, एक्जीकेटिव पावर हम सबसे पहले देखेंगे, कि राष्टपती क्या-क्या काम करते हैं, तो कहने के लिए तो सारे काम राष्टपती करते हैं, लेकिन वास्तविक रूप में करत मतलब यदि राष्टपत कोई भी काम भारत सरकार कर रही हैं, तो उस पे कही न कही सील और साइन किसके लगे हैं, राष्टपती के, प्रधान मंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ती का दाईत वभी, मंत्रालयो का आवंतन का दाईत वभी, राष्टपती के प्रती मंत् की व्यक्तिगत रिस्पॉंसिबिलिटी 77 तू के तहप फिर रिपीट कर रहा हो, प्रधान मंत्री की नी को भी नहीं बनाएंगे, जिसका बहुमत होगा उसी को, जब बहुमत नहीं है तो उनकी मर्जी एक बार चल जाती है, दूसरा, राष्टपती मंत्रियों की नियुक्ती करेंगे, लेकिन प्रधान मंत्री जिने कहेंगे, वो मंत्राले उन्हें मिलेगा, तीसरा, राष्टपती के प्रती मंत्रियों का व्यक्तिगत उत्तरदाईत हुआ, तो राष्टपती किसी को नहीं बोल रहे कि तुम इस्तिपा दो, लेकिन मंत्री परिशद और प्रधान मं नहीं क्योंकि ये कोई लोगसभा के अंतरगत अविश्वास वाली बातचीत नहीं है तो एक नॉर्मल सी चीज है कि कोई वेक्ति अगर परस्नल अपना इस्तिपा सोपना चाहता है तो किसको सोपेगा राष्टपती को फिर है राष्टपती द्वारा किन-किन के अपॉइंट किया जाते तो प्रधान मंत्री और पुरा काउंसिल ऑप मिनिस्टर सुप्रिम पोट अब सुप्रिम कोट में कीप ज़स्टिस तो अपॉइंट होता ही नही जो भी सीनियर है वो मान लिया जाता है चीप ज़स्टिस ये परमपर आ अ गई ब propreंपरा आ गई बची बात वाकि मर्जी से निर्णने नहीं लेगा. हाई कोट के नया धिश में भी जो वहां का राजजपाल सला देगा और हाई कोट का चीप जश्टिस सला देगा और इधर वाले जो कोलेजियम देंगे वही. राजपाल की नियुक्ति तो पूरी तरसे मंत्री परिशत की सलापत. भारत का नियंत्रक महालेखा परिक्षक ओडिटर एंड ओडिटर कंट्रोल जनरल सीए जी मुख्य निर्वाचन आयूक्त चीप इलेक्षन कमिशनर और अदर इलेक्षन कमिशनर की नियुक्ति भारत का अटोर्नी जनरल संग लोक सेवा आयोक्त UPSC के चेर्मेन और मेंबर पाइनेंस कमिशन का चेर्मेन और मेंबर OBC के चेर्मेन मेंबर माइनोरिटीज के चेर्मेन मेंबर भाषाई आयोक के चेर्मेन मेंबर भारत के एंबेसिडर SC और ST के भी चेर्मेन और मेंबर तभी बड़े सवेधानिक पदों पर जितने भी चेर्मेन और मेंबर है वह राष्टपती के पद से, लेकिन क्या जीएस्टी में राष्टपती का कोई भी योगदान है? नहीं, क्योंकि जीएस्टी में लिख दिया गया है काउंसिल में कि चेर्मेन वित्त मंत्री रहेगा, राष्टपती की लेजिस्लेटिव पावर क्या क्या है? लेजिस्लेटिव मतलब कानून बनाने की शक्ती, कार्यपालिका में अपॉइन्मेंट ले लीजे और वह सारे जितने काम भारत में हो रहे हो सब किन के नाम पर राष्टपती के, लेजिस्लेटिव का मतलब कानून ब दिया जाए तभी वो कानून बन सकता है अगर राष्टपती नहीं साइन किये भी तो अभी भी वो कानून नहीं केवल बिल ही माना जाएगा बिल मतलब होता है विधेयक और कानून वर्ड का मतलब होगा एक्ट तो ये भी बड़ी अद्बुत सी बात है बी को ए जब बनाना हो तो इन तीनों लोगों की स्तेहमती चाहिए बिल को एक्ट तभी कहेंगे अधीनियम तभी कहेंगे जब तीनों ने हा कहा हो राष्टपती संसद का अभिन अंग है संसद का सत्र बुलाने सत्रा वसन करने और लोग सभा का विगटन करने जैसे सत्र बुलाने का मतलब की भई आ जाओ हमारा नया बैच आ रहा है तो इसको कहेंगे सत्र बुलाना तुमारा सिलेबस खतम हुआ अब अगली बार हमें दिखना नहीं आओगे तो पैसे लेकर आना सत्रा वसन हो गया एक विषय खतम फिर दूसरा विषय शुरू पर तुमारा पूरा बैच खतम सिलेबस खतम तुम्हें मैंने का आप तुम्हारी मेरे प्रती कोई जिम्मेदारी नहीं लोग सभा का अब नए बेच आएंगे नए भड़तिया नए पैसे तो इसको कहेंगे नए मुद्राय मतलब ये क्या है नए सिरे से सब चलेगा तो विगटन का मतलब है कि सिलेबस पूरा हो गया अब अपने अपने घड़ जाओ और नए सिरे से इक्जाम को दो पर सत्रा वसन का मतलब हुआ कि एक सबजेग खतम अब दूसरा सबजेग शुरू सत्रा वसन का मतलब ये हुआ कि अभी आपका जो सत्र चल रहा है बजट सत्र वो बंद हुआ अब आप अगले मानसुन सत्र की प्लानिंग शुरू करिए अब जब शुरू होगा तब आप आजाना लेकिन विगटन का मतलब अब घर जाओ तुम कोई मेंबर आप पारलियामेन नहीं रहे तयारी करो फिर से चुनाओ हो रहे हैं और तुम्हें चुनाओ के लिए अपने अपने वोट जुगारने पढ़ेंगे तो विगटन मतलब खत्म हो जाना सत्रवसन मतलब सत्र का खत्म होना और जो इस्थगन है वो तो पिठासी नदिकारी बहुत भहस हो रही हो जिदे मानलो कि अब मास्टर से बोले नहीं जा रहा है तो मास्टर ने का आप ब्रेक ले लेते हैं तो उसको क्या कहा जाएगा इस इसे जरूर है, मंत्री परिषदने बोला होगा उनी को, विधाई और प्रशाचनिक विषय के संबन में, प्रधान मंत्री से जानकारी मांगने की शक्ति, ये मर्जी है, अब ऐसा नहीं है कि उनको सलादी रहे कि जानकारी मुझसे मांगो, तो ये रहेगा, संसद की सयुक्त पैठक बुलाने की शक्ति, लेकिन ये उनकी अपनी नहीं है, ये भी उनको सला दी गई, कि ऐसा करो, ज्वाइन सेशन एक सो, ऐसे याद रखना हमारे देश में, एक हजार आठ, एक सो आठ बाबा होते हैं, ये भी बड़ी अद्भुत सी गटना है, ज्वाइन सेशन, तो एक सो आठ कहां कि कुछ भयानक सा ज्वान होने वाला है, तब लोग ज्वाइन्टली उसको पारित करने वाले, आर्टीकल एक सिक्स वान, राष्टपती संसत के किसी एक सदन, अत्वा एक साथ दोनों सदनों को संबोधित कर सकता है, और इसे तो वा सभी सांसदों की सदन म अपेक्षाक कर सकता है, जैसे अभी भाशन होता है, आर्टीकल 86-2 लंबित विधायकों के संबन में संसत को सूचित कर सकता है, राष्टपती द्वारा इस प्रकार भेजे गए संदेश पर, वा सदन अपनी सुईधान उसार शिगरता से विचार करेगा, राष्टपती संस सदस्य की अयोग्यता का निर्धारन अंतिम रूप से, अब देखो ध्यान से, वाली राष्टपती ने तय की अयोग्या है वो, लेकिन सला किसने दी, निर्वाचन, भारत का निर्वाचन आयोग, और वहां भी शर्त डाल दी है, बाध्यकारी, मतलब सोचो, तीन लोग है, एक मंत्री परिषद, इढ़ सुप्रीम कोट और पिछन निर्वाचन अयोग, मतलब मतलब तक शुछ नहीँ है, मंत्री परिषद रिगemyता, वो सारे काम, कर रर्न यही है, अलब से निर्वाचन आयोग, सुप्रीम कोट ने का इनको चुनो, टुन आही है, इढर से का इसको को भगाओ, भगानाई, मतलब राष्टपती के पास वास्तविक रूप में कोई शक्ति नहीं है, लेकिन परिस्तिति वश्, अब परिस्तितिया कैसे, इंद्रा गांधी की मृत्तियों गई थी, तब उस समय प्रधान मंत्री का एक तरीके से कारेकाल पूरा भी नहीं हुआ थ तो किसको प्रधान मंत्री चुना जाए, क्या भं किया जाए, कि किसी को मोका दिया जाए, ये निर्नाई देने के लिए मंत्री परिषद या प्रधान मंत्री के नित्रतों में कोई है नहीं तो अपनी मर्जी से निर्नाई ले सकते थे, मान लिजे कि मंत्री परिषद ने ब और उस समय किसी की सला, तो इसे कहते हैं भी कंडिशन ऐसी कभी-कभी आ जाती, कि वो अपनी मर्जी से अपने मस्तिश का उपियोग करके, डिस्क्रेश्णरी पावर यूज कर सकते हैं, वीवेकिय शक्तिया, अब हम बात्चित करें अध्यादेश, तो देखो, अध्यादेश अध्यादेश विशेश परिस्तिती हैं, लोगसभा, राज्यसभा, दोनों या दोनों में से कोई एक सदन सत्र में ना हो, ऐसी जरुवत हो कि अभी कानून लाना पड़ेगा, तो अध्यादेश एक सो तेईस के तहत स्तीधा कानून बन जाएगा, लेकिन वो मात्र, छे महीने, उसके बाद उसे संसत की अनूमती मिलनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा देड़ महीने तक इंतजार किया जाएगा, छे सप्ताह, अगर पारित हुआ तो ठीक, नहीं पारित हुआ तो वो मान लिया जाएगा, जीरो, पर क्या पारित नहीं हुआ, सत्र खतम हुआ क्या फिर से उस पर अध्यादेश ला सकते हैं, कितनी भी बार, इसलिए तो सुप्रीम कोट नाराज है, सुप्रीम कोट कहता है कि इमर्जन्सी की पावर्ती, कि भी बहुत रेरली यूज करो, आप लोग जिन कानूनों को लोग सबा में पारित नहीं कर पा रहे हो, संसत से पा सकता हूँ, ओरिजनल में, अगर हम बातचित करें तो अध्यादेश की जनरली जाच की बात नहीं थी, लेकिन सुप्रीम कोटने का हम वो भी जाचेंगे, जब संसत के दोनों सदन सत्र में ना हो, प्लस ऐसी परिस्तितिया उत्पन हो, जिन पर डाइरेक कारवाई करना अध्या था, छे महीने बाद स्वता समाप, स्वता मतलब छे महीने के बाद भी, देड़ महीने मतलब छे भी, केवल उनी विशय पर अध्यादेश जारी करेगा राश्टपती, जिन पर संसद को कानून बनाने की शक्ति है, किसी राज्य सूची के विशय पर अध्यादेश जारी नहीं करेगा, अनुछे 213 राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति, 123 एक मतलब हमारा राष्टपती और दो नमबर पर आता हैं राज्यपाल, तो वही 123 में 123 पर यहां क्योंकि पहले राज्यपाल का नाम, तो 2 फिर 13, 123 और 213 अध्यादेश उस समय भी जारी किया जा सकता है जब संसद में केवल एक सदन का सत्र, क्योंकि obviously कानून तो तभी बनेंगे जब दोनों सत्र से पारित होगा, आर्टिकल 13 क्यदिन विधी शब्द के अंतरगत अध्यादेश भी, इससे भी मूल अधिकारों का हनन, कूपर बनाम भारत संग 1970, राष्टप द्वारा जारी किया अध्यादेश अतारकिक नहीं होना चाहिए, और अध्यादेश न्याइक समिक्षा के अधीन है, तो ये अध्यादेश, अध्यादेश मतलब बहुती इमर्जंसी में जल्दी क्या बना लेना, कानू, अबाते हैं वीटो पावर, यहां मैं एक बार और आप दिलादू, मैक्सिमम जो वीटो हैं, जैसे अत्यांतिक वीटो, निलंबनकारी वीटो, या पौकेट वीटो, अधिक्तर वीटो का उपयोग भी, रास्टपती, मंत्री परिशत की सला से ही करेगा, तेको कैसे होता है, अबाप सोचोगे, सर उन्होंने ही बिल लाया और को ही वीटो लगवाएंगे, ऐसा होता है, देगो कैसे, मानलो कानून आया था, लोकसभा से पारित हुआ, राज्यसभा से भी पारित हो गया, राष्टपती के पास साहिन के लिए पहुचा, उसी समय लोकसभा भंग हो गई, पर नए चुनाव नहीं हुए, दूसरी ने बहुमत सावित करके दिखा दिया, अब कानून जो पारित कर रहे थी, वो सरकार, कोई और थी, पर वो कानून जीरो तोड़ी हुआ, क्योंकि लोकसभा राज्यसभा से पारित होकर, राष्टपती के पास पहुचा और वहां लोकसभा क्या हो गई, अब नए सरकार बन यह कभी-कभी कैसे हो सकता है, मानलो कोई प्राइवेट व्यक्ती का विधेयक्था, वो पारित हो गया, अब राष्टपती को सलह दी जा रही है कि वो पारित भली वा हो, लेकिन हमें वो पसंद, इसलिए उस पर कोई साइन करनी की जरूवत, तो most of the cases में, राष्टपती व वीटो पावर का भी उपयोग मंत्री परिशत की सलह से ही करता है, बट कभी-कभी ऐसे मोके आ जाते हैं, कि वहां सलह नहीं मिली, लेकिन वीटो पावर यूज हुआ, वो बहुत रियर, जैसे बहुत रिविरला उधारन है, जानी जेल सिंग, तो उनको ऐसा नहीं साइन किय परिया उनोंने, क्योंकि ओविएसली, मंत्री परिशने देगा कि साइन कर दीजे, पर साइन करने के बाद वापिस लवताने का तो नियम है नहीं, कभी ताइम परेड नहीं है, तो उनका साइन मैंने कर दिया, महोदय आपने मुझे बोला तो, पर अभी मैं तोड़ा बहार हो, पहुच कर लवटा दूंगा, तो इस कारन से उसको रोका गया, तो रेरली, लेकिन मोस्ट आप दे केसे में, 99% वीटो पावर भी राष्टपती अपनी मर्जी से उपियोग, इससे ये बात किलियर हो गई, कि राष्टपती वास्तविक रूप में, ना मात्र के ही प्रम कर, तुम मना भी अपनी मर्जी से ना कड़ सको, इससे दाइनी स्तती क्या हो सकती है, हा कहना तो ठीक है, तरा कर बोला जाये, पर तुम मना भी ना कड़ सको, ये बहुत खराब स्तती में आ जाता, तो वीटो वर्ड का मतलब होता है, मना करना, एक तरीके से अपने आधार पर उसे बोलना कि भई यह नहीं चल सकता, आर्टिकल वन, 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 मतलब सब ने हा कह दिया, पर एक व्यक्ति ने मना किया और पूरी काइनात में वो मना हो गया, ऐसा एक व्यक्ति, वन, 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 नहीं, अपनी मर्जी से ना करे तो भी कोई, पर वहा भूलो मत, अधान का उलंगन, अगर मानलो पूर्ण बहुमत है, तो वो डरेगा नहीं कि मुझे फिर महाभयोग का सामना करना पड़ेगा, यह डर, राष्टपती ठीक है, पर इतना मुक्त नहीं नहीं भी, उसको डर है, इस पर्ष्ट बहुमत, वो गड़बंधन में करते हैं वो, ग करता है कि सरकार का बहुमत कैसा है, वो उसके अकॉर्डिंग, पर मोस्ट आप दे केस में वही मंत्री परिशत की सला से ही चलाएगा, आत्यान्तिक वीटो, निर्नय को रोक कर रखना, निर्नय को रोकना मतलब साइन ही, नहीं कि, पॉकेट वीटो में साइन कर दी हैं, पूरे सदन से कि वापिस बिल को पारित करके भेजो, पर राष्टपती, सविधान, संचोधन, विधेयक पर अपनी अनुमती देने के लिए, वहां उनके पास कोई वीटो नहीं है, तो एक है अपसलूट वीटो, एक है सस्पेंडिंग वीटो, एक है और पॉकेट वीटो जब ज्यानी जेल सिंग ने यूज किया तब चडचा में आया, ने तो लोगों को लगता था कि जन्रली एक तो रोक सकते हैं या रिटर्न कर सकते हैं, आत्यांतिक वीटो राष्टपती संसद्वारा पारित किसी विधेक को अपने पास रोक कर लख लेते हैं, जिस कारण व 111 में राष्टपती के लिए समय सीमा निरदारित नहीं कि वो किसी विधेक पर कितने समय में अपनी अनुमती देंगे, इस आडार पर राष्टपती किसी विधेक को अपनी स्विकृती के लिए अनिश्चित काल के लिए सुरक्षित रख लेते हैं, 1986 में ततकालिन विधेक कहां है? ज्यानी जेल सिंग के जेब में और वो जेब कहां है? उपर पहुच चुके. अब अगर आपको लाना है तो वापिस पुना पारित करवाना पड़ेगा. निलंबनकारी राष्टपती संसत द्वारा पारित किसी विधेक को संसत के समक्ष पुनर विचार के या संचोधित रूप में विधेक पारित किये जाने पर राष्टपती विधेक पर अपनी अनुमती देने के लिए बाद्य है. विशेशित वीटो यह हमारे देश में नहीं है. यह वीटो शक्ती भारत के राष्टपती के पास नहीं है. अमेरिका के राष्टपती के पास ह इस वीटों का तात्पर है कि राष्टपती किसी विधेयक को अपनी स्विक्रूती के लिए अनिश्चित काल के लिए रोक सकता है किन्तु यदि विधाई का पुनस विधेयक को अपने विशेश बहुमत से पारित कर दे मतलब पहले वो साधारन से हुआ था अब उसे परी बार स्पेशल से लाओ ये सब कहां पर होता है अमेरिका राष्टपती के विटों की शक्ति के एकसेप्शन पहला एकसेप्शन तो है सविधान संशोधन धन विधेयक को राष्टपती पुनर विचार के लिए नहीं भेशता हाला कि उस विधेग पर राष्टपती पावर देता है किसको राष्टपती के पास तो तीनी विकल थे राष्टपती के पास तो तीनी विकल थे राष्टपती के पास दूसरी बड़ी बात राष्टपती के पास डिस्क्रेशनरी पावर ओफिशल नहीं है कंडिशनल है लेकिन राष्टपती के पास तो डिस्क्र स्प्रिष्नरी पावर और भी ज्यादा हैं जब कोई विदेक राज्य-विधाई का द्वारा पारिद कर राजपाल के समख सुख्रूति के लिए जाता है तो आर्टिकलदोसों के अंतरगत राज्य-पाल के विचारा धीन भी, अब राश्ट पती के पास अगर पहुचा, तो राश्ट पती के पास फेड़ से वही सारी बाते हैं, कि वह तीनों में से कुछ भी कट सकते हैं, जब कोई विदेख राज्यपाल दोरा राश्ट पती के अनुमती के लिए सुरक्षित लिया जाता है, किया विदेख नहीं है, तो पुनर विचार के लिए लोटा सकते हैं, अब अगर पुनर विचार करके फिर से राश्ट पती के पास आ जाये तो, यहां बाध्य, फिर से बोलेंगे कि जाओ फिर से लोटाओ, हमें फिर से पारित करके भेजो, वहां कोई प्रतीबंद नहीं है, य अब भी राश्ट पती उस विदेख पर अपनी अनुमती देने के लिए बाध्य नहीं है, फिर राश्ट पती की फाइनेंशिल पावर, फाइनेंशिल मतलब पैसों से क्या लेना देना है, कंटिंजेंसी फंड, राश्ट पती के नाम पर बनता है, वितायो का जो धन विदेयक राश्ट पती की पुर्वानुमती से ही संसद में पेश, पर फिर रिपीट, राश्ट पती की पुर्वानुमती मतलब मंत्री परिशक, अनुदान की मांग बिना राश्ट पती के सिपारिश के नहीं, बजट को संसद में राश्ट पती ही रखवाता है, भारत की आकस्मिक निधी से अग्रिम भुक्तान, कंटिंजेंसी फंड से खर्चा करने के लिए भी राष्टपती के अनुमती और आर्टिगल 280 के तहत फाइनेंशल कमीशन का गठन भी राष्टपती ही करता है। राष्टपती की न्याइक शक्तिया वो शमादान की शक्ति रखता है और वो ऐसी शमादान की शक्ति रखता है जिसमें वो मृत्यूदन को भी शुन्य घोशित कर सकता है और अकेला है वो ऐसे शमादान की शक्ति रखता है कि न्यायले जो की स्थैनिक न्यायले थे उन्होंन पहला तो हैं लगू करन सजा की प्रकृती को बदलना परिहार सजा की अउधी को कम करना विराम विशेश परिस्तितियों की वज़से सजा को कम करना जैसे मान लो कि कोई महिला ने गर्बधारन किया उस समय प्रकृती को बदलना मतलब कठोर की जगह पर थोड़ा साम कहेंगे कि भई, नॉर्मल सजा दी जाए, अउधी का मतलब है दस साल थे तो, आठ साल, प्रविलंबन, किसी दन को कुछ समय के लिए तालना, और शमा का मतलब है, पूर्नत ह, राज्यपाल को मृत्यु दन को पूर्नत ह, शमा करने का अधिकार, लेकिन, राज्यपाल मृत्यु दन को आजीवन कारावास में बदल सकता है, राज्यपाल मृत्यु दन को लगू करन और बाकी कारियों में यूज कर सकता है, बस वो पूरी तरह से माप नहीं कर सकता, शमादान किसी निर्दोष वेक्ति को नियालय की गलती के कारण दंडित होने से बचाना, या संदेस्पत सजा के मामलों में मददगार, यह प्रक्रिया 72 के तथ राश्टपती के पास दया याची का दायर करने से शुरू, यह एक और चीज, क्या राश्टपती अपनी मरजी से शमा कर दीगा, यहां भी मंत्री परिशद की सलहा से ही, इसके बाद याची का पर विचार करने के लिए ग इरह मंत्री की सिपारिश पर परामर्श के बाद याची का राश्टपती को भेजी जाएगी, दया याची का पर निर्णय देने के लिए कोई समय सीमा निर्धारित, तो कई बार लंबे समय तक चलती रहती है, मारू राम बनाम भारत संग, आर्टिकल 72 के तहत, शक्ती का प और मनमाने तरीके से नहीं किया जा सकता, कोई व्यक्ती शमादान की याचना का अधिकार के तौर पर धावा, शमादान आपका अधिकार बलकि राश्टपती के द्वारा एक प्रकार से आपके ऊपर एहसान है, मतलब आप इसे ये नहीं कहोंगे कि ये मेरा कानूनी अधिक राश्टपती की डिप्लोमेटिक पावर जितने भी इंटरनेशनल एग्रिमेंट होते हैं वह राश्टपती के नाम पर ही होते हैं अंतर राश्टिय संधिया और समझोते राश्टपती के नाम पर डिप्लोमेट, एंबेसेडर, उच्चायुक की न्यूकती, अंतर राश्टि के मंच पर जो भारत का प्रतिनिदितु है वह भी राष्टबती के नाम पर राष्टबती की डिस्क्रेशनरी पावर तो हम कहेंगे भारत में राष्टबती के पास कोई ओफिशियल विवेकिय शक्तिया कंडिशन पर बेज़्ड हैं लोग सभा में किसी भी दल को सोब दे तब जब मंत्री परिशत के खिलाप लोग सभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए जब मंत्री परिशत कोई ऐसी सलादे जो सविधान के खिलाप हो यहां ध्यान से समझना यहां भले ही मंत्री परिशत को बहुमत भी क्यू ना हो सदन में उसका का उलंगन करती हो, तो राष्ट बती उसे मना कर सकता है, ये कंडिशन्स है, मंत्री परिषद त्याग पत्र दे दे, मतलब कोई अविश्वास प्रस्ताव नहीं हुआ, पर मंत्री परिषद ने का ये मोका अच्छा है, इस समय अधी इलेक्षन करा दो तो हम ही जीतेंगे, त जब मंत्री परिषद के खिलाप लोग सबा में अविश्वास आया, तो सला देने वाला कोई है नहीं, या लोग सबा में किसी भी दल कोई स्वष्ट बहुमत ना हो, तो वो किनको पहले बुलाएंगे, प्रधान मंत्री के लिए इसकी कोई गैरेंटी नहीं ले सकता, अगर मान लो कि अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया हो, तो राष्ट पती को सला के आधार पर काम करना है, फिर उस समय सला कोन देगा, जब तक नया मंत्री परिषद नहीं आएगा, तब तक वो सला देते रहेंगे, लेकिन वो ऐसी कोई सला नहीं दे सकते, जो बहुत जिम्मेदारी की बात करती हो, क्योंकि वहा खुद कारेपाली कामयब वास्तवी कारेपाली का नहीं है, उपराष्ट पती तो ये है, राष्ट पती और उनसे जुड़ीवे बातें, उपराष्ट पती, इस बार उपराष्ट पती की जो चुना हुए, तो वहां जगदीब धनकर जी को फाइनली जीत मिली, 528 वोट मिले, 15 वोट रद्ध हो गए, और 182 वोट मिले थे मार्गरेट अलवाजी को, जो विपक्ष की कैंडिडेट थी, जीत के लिए कितने चाहिए थे, और 528, धनकर जाकर जी भी वकील रहे हैं, मतलब LLB की डिग्री की हुई है, आर्टिकल 63 से लेकर आर्टिकल 70 तक उपराष्ट पती के संबन में, 63 उधर 52, अब एक एक बढ़ाते चलना, भारत के लिए एक उपराष्ट पती, वरिष्टता के क्रम में राष्ट पती के बाद देश का उपराष्ट पती हैं, तब से सीनि हैं, अमेरिका की तरह भारत में भी उपराष्ट पती को केंद्रिय विधाई का के उच्च सदनर्थात राज्य सभा का पदेन सभापती, पदेन सभापती का मतलब क्या लिया जाएगा, एक स्थ ऑफिस हो, जैसे ही राष्ट पती का पत मिला कि वो पत मिल गया, इसमें कोई सोचने की जरुवत नहीं है, कोई अत्रिक्त कारवाई करने नहीं पड़ेगी, राष्ट पती के पद में उई रिक्ती की दशा में उपराष्ट पती राष्ट पती के रूप में काम करेंगे, जैसे राष्ट पती बीमार हो, तो सारी जिम्मेदारिया फिर उपराष्ट पत निभाते हैं, फिर आर्टिकल 66, बुधर बताये, योग्यता ये, शर्ते किस में थी? शर्ते, 58 या 59, 59 में योग्यता, 60 में शपत, भारत की नागरीक्ता, वही सेम, निउन्तम आयू, राज्य सभा का, वहाँ, लाब का पद, संसद राज्य विदान, सब सेम है, बस एक चीज कहा फरक पड़ रहा है, वहाँ लोग सभा की सदस्यता और यहाँ, निर्वाचन, संसद के दोनों सदनों के सदस्य, पहले क्या होता था, कि निर्वाचन नहीं होता था, ज्वाइन बैठक कर लेते थे, और जो भी लोग खड़े हैं, डाइरेक्ली हाँ और नहीं, पूछ कर चुनाव खतम होते थे, तो उसमें तोड़ा डर क्या होता था, कि गुप्त मतदान नहीं होते थे, तो अब उन्होंने का कि अब इनका भी एक निर्वाचन मंडल होगा, और संसत के दोनों सदनों के लोग भाग लेंगे, अब सवाल आपसे ये हैं, कि वह राज्यसभा का सभापती है, फिर भी लोग तबा के लोग उनके निर्वाचन में भाग क्यों ले रहे हैं, क्योंकि वह केवल राज्यसभा के सभापती नहीं है, भारत के उपराष्ट पत और वो जब भी राष्टपती काम नहीं करेंगे उस समय उपराष्टपती को उनका काम, तो मंत्री परिशत को उन्हें सला देनी पड़ेगे. फिर दूसरी बड़ी बात, जब उनको पद से अटाया जाता है, तो जन्रली जो सभापती होते हैं, उनको सदन अपने पहुमत से भगा देता है, इस स्पेशल मेजुरिटी से, लेकिन उपराष्टपती में भले ही स्पेशल मेजुरिटी राज्यसभा की लगेगी, लेकिन लोगसभा की सहमती भी अनिवार है, क्योंकि वो केवल राज्यसभा की सभापती नहीं है, वो देश के, यहाँ पर भी वही सिस्टम है, अनुपतिक प्रतिनिदित्व पद्दती, एकल संक्रमनियमत प्रनाली, लेकिन विधान सभा के लोगभाग, प्रारंब में संसत के दोनों सद्नों की सयुक्त बैटक होती थी, लोगसभा के निर्वाचन मंडल में शामिल होंगे, क्योंकि राश्टपती के अनुपस्तिती में उपराश्टपती, राश्टपती के कर्तव्यों का निर्वहन करता है, कार्यकाल पांच साल का अपने पद की अउधी समाप्तो जाने पर भी तब तक पद पर रहेंगे, जब तक क्योंका उत्तराधिकारी राश्टपती को त्याग पत्र दे सकते हैं, पद से हटाना, राज्यसभा के कुल सदस्यों के दो तिहाई और लोगसभा के द्वारा समर्थन जिसको कहेंगे साधारन बहूमत, पद से हटाने का प्रस्ताव सिर्फ राश्टपती में कही पर भी प्रस्ताव ला सकते हैं, उपराश्टपती के दो बड़े काम हैं, एक त पद को निरन तरता, खाली हो जाए तो भरना, लक्ष्मी कान में लिका हुआ है, उसे राज्यसभा संकल द्वारा पारित कर पूर्ण बहूमत द्वारा हटाया जा सकता हैं, अर्था सदन के कुल सदस्यों का दो तिहाई, थोड़ा या सुधार लेना, और इसे लोगसभा की सहमती मतलब साधार, साधारन बहूमत राष्ट उपराष्ट बती जैसा बड़ा पद है, कोई साधारन व्यक्ती नहीं है, हम अपने देश के चीप जस्टिस को हटाने के लिए भी विशेश बहूमत वर्ड यूज करते हैं, तो ये तो वरियता के क्रम में दूसरे स्थान प अब आते हैं कारेपालिका में, प्रधान, मंत्री और मंत्री परिशन, अब वो सारे काम जो राष्ट पती कर रहे थे, वो यही कर रहे हैं, तो अब उनको नहीं रिपीट करेंगे, अलग से. अब हम उस पड़ाव पर आ चुके हैं कि अब आपके सामने तीसरा सवाल, इसके पहले मैंने दो सवाल आपसे पूछे हैं, अब हम आपके सामने दो सवाल और रख रहे हैं, तीसरा और चौथा प्रश्न, इसके जवाब विडियो के अंत में या बीच में हम रखेंगे, ता राष्टपती संसद का हिस्सा नहीं होता संसद का हिस्सा होता है संसद का हिस्सा होता है और संसद में बैठता है किन्तु वोट नहीं दे सकता संसद का हिस्सा है और संसद में बैठता है और वोट नहीं दे सकता present in parliament is not a part of it is a part of the parliament a part is not a part of the Parliament option a hungry gevale a psychic me is a part of parliament and sit in the parliament but cannot vote get a part of the Parliament and sit in the Parliament में बट वोट दे सकता हैं अप्शन दी मैं सुधार दे रहाओ ऑप्शन दी मैं सुधार दे रहाओ वोट दे सकता हैं एन वोट इसी के साथ चौथा प्रश्ण भी आपके पास है भारत में प्रधान मंत्री मनोनित किया जाता है चयनित किया जाता है निर्वाचित किया जाता है नियुक्त किया जाता है नोमिनेटेट, सलेक्टेट, इलेक्टेट, अपॉइंटेट, अद्बुत सवाल है, इसका जवाब भी आपको वीडियो के बीच में या अंत में मिलेगा वास्तविक कार्यपाली का पीयम, प्रधान मंत्री, उनके पास मंत्री मंडल, ये थोड़ा समझ लीजे, ये ऐसा नहीं है, ये थोड़ा गलत है इसा, देखो, सबसे ज्यादा पहले, सबसे बड़ा ग्रूप नागरीक, इस दुनिया के, इस भारत के नागरीक, नागरीक में स सब आ गए, उम्र कितनी भी हो, सब नागरीक है, छोटा बच्चा भी देश का नागरीक है, उन नागरीकों में मत्दान करने वाले लोग, मतलब, मतदाता, वोटर्स, अब ये लोग वो हैं, जो अठरा से ज्यादा उम्र या अठरा उम्र के हैं, फिर उनमें से चुने गए सांसद, जिने हम कहेंगे लोग सभा के सदस्य, MP, MP में जिसको मिला बहुमत, बहुमत जिसको मिला वो बनाएगा सरकार, उस सरकार में जिन लोगों को पद मिलें, मंत्री, परिश्यद, उसमें जो बड़े मंत्राले समाल रहे हैं, मंत्री, मंडल और उसमें एक व्यक्ति जो सब को हेड कर रहा हैं, प्राइम मिनिस्टर, तो देश की जनता, सिटीजन, वोटर्स, वोटर्स ने भेजे MP, MP में मेजोरिटी, मेजोरिटी ने बनाई, गवर्मेंट, गवर्मेंट में से चुने गए, मरलब गवर्मेंट बनाई काउंसिल ओप मिनिस्टर ने, उनमें से important cabinet और सबसे important प्रधान मंत्री, राष्टपती को सहयता और सला देने के लिएक मंत्री परिशद होगा, और राष्टपती उस मंत्री परिशद की सला के अनुसार ही कार्य करेगा, किस में लिखा हैं, एक बार मंत्री परिशद की सला को पुनरविचार के लिए लवटा सकता है, जैसे मैंने बताया था अटल व्यारी वाजपई और कलाम सहाब का, 75 प्रधान मंत्री की नियुक्ति राष्टपती द्वारा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्टपती के द्वारा प्रधान मंत्री की सलहा पर, कोई भी व्यक्ति बिना संसत की सदस्यता के अधिक्तम, 6 महिने तक मंत्री रह सकता है, ये मामला तब उठाता जब इंद्र गांधी को प्रधान मंत्री पद दे दिया गया, और वो किसी भी सदन के सदस्य, अब ऐसे पूरे माहोल में, माननियन यायले ने कहा कि ठीक है वही चल जाता है, छे महिनों में उनको बोल देते है कि सदस्यता ग्रहन कर ले, तो वहां से परंपरा बन गई, मंत्री परिशत, प्रधान मंत्री सहित, मंत्री पदर्श्य के सदस्यों की संक्या, लोक सभा की, कुल सदस्य संक्या के, 15% से अधिक नहीं होगा, ये लिखा हुआ है, 91 वा Constitutional Amendment, सबसे 1773, काउंसील जब बनी थी, कितने सदस्य थे केवल, और अब कितने हो गए हैं, 15%, मंत्री परिशत, लोक सभा के प्रती सामुईक रूप से, और मंत्री व्यक्तिगत रूप से, राश्ट बती, सामुईक का मतलब हुआ, एक किर गया, तो सब खतम, पर यहां पर एक व्यक्ति स्तिपा दे सकता है, प्रदान मंत्री के कार्य, वास्तवी कार्य पाली का, वही काउंसिल ओप मिनिस्टर बनाएंगे, शाशन के वही अध्यक्ष हैं, मंत्रीों को मंत्रा लए देंगे, संचालन करेंगे, और वही लोक सभा के नेता है, लोग भली वो राज्य सभा के सदस्य क्यों ना हो, लेकिन नेता तो लोग सभा के कहलाएंगे, राश्ट की नीतियों का निर्मान, पूरे देश में शाशन चलाना, पूरे राश्ट के धन का रेगुलेशन, कानून को लागू करना, व्यवस्ता बनाना, विधेयक तयार करन पारलियामेड में पेश करना, राश्ट पती के नाम से अध्यादेश जारी करना, भारत के प्रधान मंत्री की नियुक्ती के समय, परश्ण देख लिजे 2020 का है, धरुरी नहीं कि वो संसत के दोनों सदनों में एक का आवश्च रूप से सदस्य हो, परन्तु से छे महिने के अंदर आवश्च रूप से दोनों में से एक सदन की सदस्यता लेनी चाहिए, आंसर आना चाहिए था, ओप्शन ए, मंत्री परिशत पर आये, तो मंत्री परिशत तीन प्रकार के मंत्री होते हैं, लेकिन हमारे देश में दो ही मंत्री हैं, एक है क्याबिनेट मंत्री जो की इंपॉर्टेन मंत्रा ले, और मंत्रा ले के अंतरगत कई डिपार्टमेंट होते हैं, अगर कोई एक डिपार्टमें किसी को पूरा मिल जाएं तो उसे कहते हैं राज्य मंत्री जैसे एक मकान उस मकान में कई कम्रे तो पूरा मकान जिसको मिल गया वो मंत्री और जिसको मकान का एक कम्रा मिला वो राज्य मंत्री स्टेट मिनिस्टर पर वो फ्रीली काम करते हैं मंत्री मंदल, महतुपुर्ण राश्टिय नीतियों का निर्मान करने वाला सरकार में कॉडिनेशन का सबसे बड़ा अंग, मंत्री परिशत का आकार बड़ा, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और पार्लियामेंटरी, सेकेटरी सब लोगों को मिला कर बनता हैं. Council of Minister, Cabinet नीतियों पर निर्नाई लेती और उनके क्रियान वहन पर निगरानी, 44 संचोधन 1978 से पुर्व, मंत्री मंदल का सविधान में कोई उलेक, पर आर्टिकल 352 में एक मात्र आर्टिकल जिसमें मंत्री मंदल शब्द का उलेक है, डिफाइन नहीं है, बट शब्द उपियों क किया गया है बस, विभागों का स्वतंत्र प्रभार या क्याबिनेट मंत्री के अंदर आने वाला मंत्री, मंत्राले से संबंदित कोई विशेश कार्य सोपा जा सकता है, क्याबिनेट के सदस्य नहीं, मंत्राले से संबंदित किसी कार्य है तु विशेश रोप से आमंत्री क याद रखेंगे कि राज्य मंत्री कई बार जिन लोगों ने पढ़ा नहीं है, उन्हें लगता है कि वो राज्यों पर ध्यान देगा, उनका राज्य से कोई लेना देना, वो केवल उस परटीकुलर विभाग को देख रहे हैं, तो यहां वो राज्य शब्द उपयोग करना ठ अन्सदिय कार्य में सहायता के लिए नियुक्त, क्याबिनेट की बैठक में कोई भागेदारी नहीं और भारत में उप मंत्री जैसी कोई कंसेप्ट ही नहीं है, क्याबिनेट महत्वण राष्टिय नीतियों के निर्मान करने वाला और सरकार में समनवय का सर्वोच अंग, और यह बहुत सारे लोग है इसमें, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, सेकेटरी, यह शायद पढ़ लिया थामने, अब एक बड़ी चीज, याद रखेगा, जो लोग जैसे आईयस बन रहे हैं, तो आईयस बनते-बनते सबसे बड़े पद दो तीन है, सबसे पहला मंत्री, सेकेटरी, मुख्य मंत्री का सचीव, दूसरा बड़ा पद है, कैबिनेट, सेकेटरी, ओफिशली बड़ा पद है, मंत्री, जो मंदल है, उसका सेकेटरी, कैबिनेट, सेकेटरी, जो केंद्र का है, और प्रधान मंत्री का सेकेटरी, तीन लोग माने जाते हैं, कि आ और आपका खौब क्या होना चाहिए, अब्यान से समझना, बस मैं एक चीज बता दे रहा हूँ, जैसे राज्यपाल के पास डिस्कृष्णरी पावर है कि नहीं कंडिशनल, ऑफिश्यल, ऑफिश्यल है, अगर आपको क्या लगता है, किसी राज्य में जब 356 लागू हो, तो क अधान मंत्री सब कंड्रोल कर रहे हैं, तो वो किन को आदेश देते हैं, चीप सेकेट्री बहुत ताकत्वर पद है, प्रैक्तिकली, क्योंकि मोके मिलते हैं ऐसे, पर क्या इधर आसे मोके मिलेंगे, नई, लेकिन, भई, केंद्र और राज्यमें केंद्र की शक्तिया, तो इसलिए उनका सेकेट्री भी, वहाँ कंडिशनल पावर मिलने की संभावना है, किसमें राज्यके सेकेट्री को, लेकिन क्याबिनेट सेकेट्री को, पावर ओफीशली सबसे ज्यादा, पर 1999 का एक केस, क्याबिनेट सेकेट्री थे, मिश्रा जी मुझे पुनका पुरा नाम अश्रा मियाद नी, क्याबिनेट सेकेट्री थे, पर अटल वियारी वाचपही के कार्यकाल में, उन्होंने क्याबिनेट सेकेट्री का पध छोड़कर, प्रधान मंत्री के सेकेट्री बने, जबकि बड़ापत क्या था, ओफीशली, ऐसा इसलिए हो जाता है कही बार, अगर व्यक्तित्व प्रधान मंत्री का बहुत बड़ा हो, तो फिर सारे निर्ने तो उनी को लेने हैं, सारे निर्ने उनको लेने तो सेकेटरी को ही लेने हैं, इस समय क्याबिनेट सेकेटरी ज्यादा खुश होगा कि मोदी जी का सेकेटरी, क्योंकि वास्तविक शक्ति तो प्रधा वही शक्ति भी पसंद कर लेते, क्योंकि उन्हें पता हैं, काम तो यही से होँगे, अब तो जो क्याबिनेट का सेकेटरी होगा, क्याबिनेट मंत्री कहरा है भी मेरे पास आदेश नहीं है, जब तक मेरे पास नहीं मैं तुमें क्या बताओ, और उनको आदेश कौन बताने आ करकार थी, तब कोन शक्ति शाली था, ओवियसली मनमोन जी कोई निटना ही लेते ही नहीं ते तो उनका सेकेटरी कहता था, मेरे पास क्या कर रहे हो, क्याबिनेट सेकेटरी, तो ओफिशली तब से बड़ा पद हैं, क्याबिनेट सेकेटरी, पर अगर आपको कभी शक्ति का अपयोग करना हो कि मैं भी मुख्यमंत्री जैसी ताकत यूज करो, तो चीप मिनिस्टर सेकेटरी, पर वो किसमत है कि ऐसा हो, ऐसा कुछ नहीं वा तो क्या कर लोगे, तो क्या बड़ा पद लेकिन वर्तमान के दौर में, प्राइमिनिस्टर सेकेटरी भी कोई चूटा पद नहीं रहा, वो डिपेंड करता है प्रदान मंत्री कोन है, मनमोन जी है तो अलग चीज है, मोदी जी है तो अलग चीज है, अब आप दो सोच लीजे आपको क्या बनना है, वापी जाते है अटोडनी जनरल, हाँ, पीम को, तब भी लोग सभा का नेता है, मैंने वही तो बता लेकिन नेता तो, और मैंने ये भी बताया, अगर उन्होंने मानलो पहुमत खो भी दिया, तो वो बस इतना हुआ कि नेता नहीं रहे, लेकिन वो अपने सदस से राज्य सबा के अभी भी बैठेंगे, पूरी तरह से काम काजल करते रहेंगे, उन्हें कोई दिक्कत, वो तो पस अपने मंत्रियों से कहेंगे, भी तुम तो जाओ, मेरी जगा अभी भी फिक्स्ड है, हाँ मैं अभी तुमारा नेता नहीं रहे, ये बात के लिए अब यह एक और इंट्रस्टिंग पॉइंट, कि जिन लोगों को भी आप सपने आये हैं, कि उन्हें सेकेट्री बनना है तो याद रखेगा, मिनीमम जो सर्विस होती है उस बद तक पहुचने की, वह सर्विस होती है तीस साल की, अब तीस साल का मतलब होता है, मिनीमम बोल रहा हूं मैं यह, अधिक्तम कितना भी हो सकता है, अब जो वेक्ती 21 से 24 साल की उमर में सलेक्ट हो जाए, तो मान लो कि उ बहुत बढ़ जाते हैं, बहुत बढ़ जाते हैं, पर मान लो कि अब तीस साल में जनरल के टिगरी के आखरी अटेम में सलेक्ट हुआ, अब पासट साल में बचे कितने साल, तीस, अब यह संभव कब हैं, अच्छे रिलेशन हैं, तुम बहुत अच्छी तरह सी कॉडिनेट कर लेते हो, जब भी रैली होती है, तो दो लाग की उम्मीद की जगव, पांच लाग जमा कर लेते हो, तो फिर तुम्हारे चांसे प्रमोशन के बढ़ जाते हैं, तो यह भी चीजे हो जाते हैं, अब तो मैं कहूंगा, इस से ज्यादा बेठर तो आपने, हमारे इस समय जो खुद कहें कि मुझे प्रधान मंत्री नी बनना, तुम बनो, तो ऐसी चीजे भी कभी कभी काम कर सकते हैं, वापिस आईए, अटोडनी जनरल, महान्यायवादी केवल और केवल सरकार का वकील है, पर सरकारी वकील, यह कोई साधारन वकील नहीं है, यह सरकार का वकील है, सर अटोडनी जनरल, गली महले में, नहीं मिलते है, आर्टीकल seven takesadore केंडर में, और आर्टीकल one sixty five राज पर में केंडर में पहेंगे, मान्यायवादी केवल और राज्य में कहेंगे महा दीवक्ता, अंगरी जी में अगर हम बात करें तो केंद्र में क्या कहेंगे, आटोर्नी जनरल और राज्य में एड़ोकेट, फिर नियुक्ति राश्टपती के द्वारा, केंद्र में, राज्य में, गवर्नर, सुप्रीम कोट का नया धिश, कार्यकाल राश्टपती के प्रसाथ परिंथ, प्रसाथ परिंथ का मतलब ऐसा ना सोचना डेली नारियल बाट रहे हैं, प्रसाथ परिंथ का मतलब होता है कि जब तक राश्टपती को लग रहा है, पर राश्टपती को कब तक लगेगा, जब तक मन्त, ओबियसली, इसमें ऐसा कोई तनाव की बात नहीं है, जो जिसकी सरकार होगी वो अपनी मढजी से अपना सलाकार ढूंड सकता, यह प्रिडम तो उसके पास होनी चाहिए, भारत सरकार का वकील और कानूनी विशेशग्य संसत की कारवाई में भाग लेने का अधिकार है, किन्तु वोट नहीं दे स अपने मामलों के वकील के तौर पर पेश करती है, सरकारी वकील वो निशुल्क सहायता के लिए उपलब्द कराए जाते हैं, कौन सा? आर्टीकल 39, वो उन लोगों को दिये जाते हैं, जिनके पास वकील करने का खड़्चा भी ना हो, भारत का नियंत्रक और महालेखा परिक इकलोता कार्य पालिका का पद, जो राष्ट पती के प्रसाद परिंत, अन्यता प्रधान मंत्री परिशद मेक्सिमम सभी लोग कहें तो, राष्ट पती के प्रसाद परिंत की तो बात ही नहीं हैं, पर इकलोता पद, जिसको सुरक्षा भी बहुत, इनको पद से हटाना सरल नहीं हैं और यहां तक कि उनकी पुनर नियुक्ती भी भाग पांच में आर्टीकल 148 से 151 तक राष्टपती के द्वारा तविधान में CAG की योग्यता के संबंद में कोई प्रोवीजन नहीं कि क्या कौलिफिकेशन होने चाहिए, कार्यकाल 6 वर्ष या 65 वर्ष जो भी पहले कवर हो जाए, पद से उसी प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है, जिस प्रकार से सुप्रीम कोट के नयाधिश को स्तिध कदाचार या अक्षमता प्रूमिस बिहेवियर और इनकैपेसिटी, कार्यकाल की समाप्ती के बाद सरकार के अधीन कोई भी पद्धारन लेकिन बैंक बोर्ड ब्यूरो का पद्धारन कर सकते है, क्योंकि सरकार ने कहा कि वो हमारे अधीन नहीं आता, जैसे विनोध राय, विनोध राय सीएजी बी थे और फिर पहले बैंक बोर्ड ब्यूरो के वह चेर्मेन भी बन गए, मुख्यकार्य है, केंद्र के साथ साथ राज्य सरकार और केवल राज्य और केंद्र सरकार नहीं, केंद्र पोशित या राज्य सरकार पोशित कि सीबी संसता के लेखा जोखा को चेक करना, जाज करना, कंसोलिरेट फंड और कंतिंजेंसी फंड, सरकार से वित्त पोशन सभी निकायों की आईवे का परिक्षन, सीएजी संसत की लोक लेखा समीती जो कमीटिया होती है, उनका मार्गदर्शक, मित्र और सलहाकार के रूप में उनकी मदद करता है, सीएजी की ओडिट रिपोर्ट, लोक लेखा समीती को सौपी जाती है, ताकि वह फिर से उसे चेक कर सके, तो ये था, जितने भी हमने कार्य पालिका के पद देखे, ये सारी बात चित थी कार्य पालिका के, संग की कार्य पालिका के पद से, राज्य की कार्य पालिका में केवल एक ही पद जिसको थोड़ा आपको पढ़ना चाहिए और वो है, राज्य पाल, बाकी की जो पद है वो ऐसे ही है, जैसे केंद्र के, अब आते हैं संसद, विधान मंडल, मतलब पार्लियामेंट या स्टेट लेजिसलेचर, केंद्र में संसद का मतलब लोकसभा, राज्य सभा और राष्टपति, और राज्य में लोकसभा की जगह, वहाँ पर पंचायतों में बात करें अगर तो, पंचायतों में, इसकी जगह पर ग्राम पंचायतों में, वहाँ भी तो सभा होती है, ग्राम सभा, असेम्ली मतलब वही पर पूरे निडने ले जाते ग्राम सभा के दौरा कानून, और वहाँ पर, कोई अपर तो बिल्कुल भी नहीं, यहाँ कुछ में कुछ में नहीं है, यहाँ पूरी तरह से नहीं है, और यहाँ पर कोन होता है, यहाँ राष्टपती, राज्यपाल, यहाँ, यहाँ ऐसा कुछ भी, क्योंकि यह कोई कानून पारित करने वाली संस्था, यह तो बस एक चोटे-चोटे अपने शेत्र का नियमन करने के लिए, यहाँ, लेकिन अगर प्रशाशन और कार्यपालिका कहा हैं, तो राष्टपत, सरपंझ, कार्यपालिका में आ गया, और जो मूषी, सीवेपसृरी चल रही है, सेकेettरि, उ एक तरीके से सचिव, वहाँ का प्रशासनिक सबसे बढ़ा कळ, प्रशासनिक सबसे बढ़ा कळ हो राज्य सभा का गठन किस बात को दडशाता है। पेडरल सिस्टम कहे या यूनियन लेकिन संगिय व्यवस्ता क्यूंकि उच्च सदन किसका प्रतिनिदित्व कर रहा है। वहां से जो लोग राज्यों से चुनकर भेजे गए हैं, वे राज्यों में जाकर किनके मांगों को किनके अधिकारों की रक्षा करेंगे। देगो, प्रेक्टिकली आज के दोर में कोई राज्यसभा का मिम्बर राज्यों की मांग पूरी नहीं करता। लेकिन वास्तविक रूप में इसका निर्मान किया तो इसी लिए गया था। कि राज्य की आवाज को बीच बीच में कोई न कोई उठाएगा। लेकिन कई जगह पर हमने देखा कि वह राजनितिक दलों से इतने प्रभावित हैं कि वह किनों देश्यों से बेजे गए उस पर गौर ही बलकि केवल और केवल अपने राजनितिक दल की विचारधारा को ही प्रसारित कर रहे हैं। इस थाई सदन है, कभी भी इनका भंग होना संबव ही, लेकिन जो व्यक्ति अंदर जाएगा उसका टाइम पिरेड शे साल, बिल्दिंग का टाइम पिरेड नहीं हैं, अंदर के लोगों का हैं और वो भी शे साल में, हर दो साल में एक तिहाई लोग जाते रहेंगे और नहे आते रहेंगे, राज्य जबा के एक तिहाई सदसे प्रतेक दो वर्षबात पदमुक्त होते हैं, और इनकी जगह एक तिहाई सदसे नहें पद ग्रहन करते हैं, मैक्सिमम कितने, अभी कितने, उसमें बारा लोग, चार विशय के हैं, अब जेसे मान लीजेए सचिन तेंदुलकर को भी न्यूक्त किया गया, तो क्या वो साहित्य से जुड़े हैं, क्या वो कला से जुड़े हैं, विज्ञान से जुड़े हैं, वो किसके माध्यम से, पर जेसे मान लीजेए कि किसी संगीतकार को बुलाया गया, किसी वेज्यान को बुलाया गया, और किसी लेखक को बुलाया गया, तो यह चल जाएगा, समासेवा का दायरा बहुत ही बड़ा है, मैं भी समासेवा डेली कर रहा हूँ, निर्वाचन, राज्य विधान सभा के सदस्यों द्वारा, अनुपातिक प्रतिनिदित्व पद्धति के आधार पर, एकल संक्रमनिय मत प्रनाली, तो तीन जग हो गई है, राष्टपती में, उपराष्टपती में, राज्य सभा के सदस्यों में, फिर लोग सभा जन्ता का प्रतिनिदित्व करने वाला, इसलिए इसे कई बार प्रतिनिदित्व या रिप्रजेंटेटिव हाउस कहते हैं, ते निर्वाचन सदस्यों का कार्यकाल मैक्सीमम पाँच साल पहले भी खतम हो सकता है। आपात काल की स्तती में लोकसभा का कार्यकाल एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। 42 सविदान संचोधन में इंद्रा गांधी ने कार्यकाल कितना कर दिया था। 44 में पुन हमने वर्तमान में लोकसभा के सभी निर्वाचन शेत्रों को एकल सदस्य निर्वाचन शेत्र के अंतरगत। इसका मतलब भले ही कोई व्यक्ति दो जगह से जीत कर आ जाएं लेकिन रिप्रजेंट वह एक कोई करेगा उसे एक सीट छोड़नी पड़ेगी। कोई व्यक्ति अधिक्तम कितनी जगह से चुनाव लड़ सकता है। मात्र दो जगह से। इसका तात्पर्य है कि एक निर्वाचन शेत्र से एक अही व्यक्ति लोगसभा के लिए निर्वाचित हो सकता है। एक से अधिक नहीं है। लोगसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र। A. अंसर B. C. देखो, ये तो पहली बात किलियर है, भारत में निवास करने वाले किसी भी व्यक्ति द्वारा दाखिल, भई निवास करने वाले तो अक्षे कुमार भी है, पर वो दाखिल नहीं कर सकते। दूसरा, जिस निर्वाचन शेत्र में निर्वाचन लड़ा जाना है, वहां के किसी निवासी द्वारा, अगर ऐसा होता तो मूदी जी, वारा नसी से चुनाओ, नहीं लड़ सकते। भारत के किसी भी नागरिक द्वारा, जिनका नाम किसी निर्वाचन शेत्र की मतदाता सूची में हैं, दाखिल किया जा सकता है। भारत के किसी भी नागरिक द्वारा दाखिल किया जा सकता है। ऐसे में तो बारा साल का बच्चा भी दाखिल कर देगा। पर उसका नाम कहा आना चाहिए। मतलब उसकी एक उम्रवाली बात्चित भी जरूरी है। सदस्यों की योग्यता आते हैं। लोग सभा का और राज्य सभा का मिंबर बनने के लिए मिनीमम एज। और राज्य सभा का मिंबर भारत की निर्वाचन सूची में मतदाता के रूप में और संसत द्वारा निर्धारित अन्य कानूनी योग्यता है। सदस्यों की आयोग्यता के संबन में निर्वाचन आयोग जो निर्ने देगा वो राष्ट बती को मानना पड़ेगा। उस व्यक्ति को मानसिक रूप से बीमार घोशित कर दे, यदि उस व्यक्ति को दिवालिया घोशित कर दिया जाए, यदि वह भारत का नागरीक नहीं है और इसने किसी दूसरे देश की नागरीकता स्वेच्छा से, तो इन सभी चीजों में वह अपने आप ही पद से समाप्तम लिया जाएगा, संसत के दो सत्रों के भी छे महिने से अधिक का गैप नहीं, मतलब मिनीमम तीन सत्रतों लेने पड़ेंगे, राष्ट बती को दोनों सदनों के सत्रा वसंत दा लोकसभा को विक्टित करने की ताकत, दोनों सदनों के स्तगन, मतलब थोड़े टाइम के लिए रोकना, ब्रेक देना, पीठासी नधिकारी, आर्टीकल 89 और आर्टीकल 93, राज्यसभा और लोकसभा के पीठासी नधिकारी के संबन में प्राउधान, और पीठासी नधिकारी केवल तभी मतदान करेगा, अगर ताई हो जाए, ताई मतलब दोनों बराबरी में आजाए, तब उनका निड़नाए, अन्तिम निड़नाए, सामान्य तह, वो मतदान नहीं करेंगे, क्योंकि अगर वो मतदान करें सामान्य तह, तो फिर सदन में बैठेवे लोगों को पता चल जाएगा, कि वो पहले से ही अपना मन बना चुके हैं, तो फिर वो हमारी बात नहीं माने संसत के सत्र, सत्रावसन और विक्टन के बारे में आर्टी कलिधर लाल, कैसी कैसी हरकते कर रहे हो, मास्टर कक्षा में पढ़ा रहा हैं, बुढ़ापा नस्दीक आ रहा हैं, नाती पोतियों को ये वीडियो दिखाऊंगा तो उनको कैसा बुरा लगेगा कि दादाजी ऐसे थ इस पर ध्यान दिया, संसत के सत्र, सत्रावसन और विक्टन, आप याद रखे सब कैमेरे चालू है, सब रिकॉर्डिंग है, मैं आपको बता दू, you are under CCTV surveillance, इसलिए सारे रिकॉर्ड मेरे पास है, अगर मैं चाहू, तो रिलीज यूट्यूब पर कर सकता हो, इस्ततिया भयान वो सकती है, वापिस आईए, सत्र, सत्रावसन और विग्टन, सेशन को बुलाना, उसे खत्म करना या पूरी तरह से लोकसभा को विग्टीत करना, सत्र का मतलब संसत के दो सत्र के भी छे महिनों से अधिक कांत्राल नहीं, मतलब एक साल में तीन सत्र रहेंगे, सत्रावसन, सत्रावसन बैठक के साथ साथ सदन के सत्र को भी स्तमाप्त करना देगो, सत्रावसन का मतलब समझो ब्रेक, और सत्रावसन का मतलब होता है, एक तरीके से पूरी की पूरी बात्चीत अब खत्म हुई, अब नए सिरे से बात्चीत शुरू होगी, भारत के राष्टपती के द्वारा किया जाएगा, एडजर्णमेंट, इस्तगन, एक निश्चित समय के लिए बैठक में कामकाच को रोकना, पर ये कभी-कभी कुछ घंटे, दिन और सप्ता के लिए होता है, और अगर उन्होंने ये बताया नहीं कि अगली बार कब आना है, तो इसको कहते हैं, अनिश्चित कालीन के लिए, जब बैठक अगली बैठक के लिए नियत किसी निश्चित समय तिथी के बिना समाप्त हो, तो इसको कहते हैं, अनिश्चित काल के लिए स्तगन, इस्तगन और अनिश्चित काल के लिए स्तगन की शक्ती सदन के, पीठासीन मतलब प्रिसीडिंग ऑफीसर जो भी हेड कर रहा हो पर विगटन केवल किसका होगा लोगसभा का राज्यसभा का नहीं विगटन का तातपर है कि लोगसभा का विगटन पूरा का पूरा लोगसभा के चुनेवे लोग अब शुन्य हो गए वो पुनह चुनाव के लिए जाये हैं जबकि 17 वसन का रत है कि लोगसभा के एक सत्र की कारवाई समाप्त हो जाएगी किन्तु इसके लिए नए चुनाव की जरुवत नहीं है 17 वसन संसद के दोनों सदनों का किन्तु विगटन केवल लोगसभा का ही होता है 17 वसन से संसद में लंबित विधयक पर कोई भी प्रभाव सत्रा वसन के कारण मानलीजे कोई विधयक आया और विधयक केवल बात्चित हुई थी कि लोगसभा का सत्र खतम हो गया तो हम कहेंगे ना वो रद हुआ ना ही उस पर कोई प्रभाव पड़ेगा प्रभाव पड़ेंगे जब लोगसभा का विगटन हो स सदन के सत्रा वसन हो जाने के कारण लंबित विधयक समाप्त नहीं होते राज्यसभा में लंबित विधयक जिसे लोगसभा ने अब मैं इसको बता दे रहा हूं ये इतना न जाते हुए पर अगर लोगसभा का विगटन हो ठीक है ऐसी परिस्तिती में वे सारे विधयक जो रुकसभा में लंबित नहीं जो बीध छर्चा में थे लोगसभा में पारित कर दिये थे लोगसबा में आये थे सब पर जो भी राज्य सभा ने पारित कर दिये हैं, राज्य सभा से पारित, वे तो पूरे as it is बने रहेंगे. यहाँ एक बड़ी important उधारन, महिला आरक्षन बिल 2010 में पारित कर दिया हैं, किसने राज्य सभा ने और अभी तक वो जिन्दा, 14 लोग सभा मतलब एक तरीके से 2014 हुआ, 2019 हुआ, भली लोग सभा ये बदलती गई, लेकिन वो बिल अभी भी है, वो जब भी चाहे तब लोग सभा में आ सकता है, लेकिन लोग सभा का कोई बिल अगर सरकार गिर गई, फिर वो खत्म हो जाता है. अब मान लिजे कि लोग सभा में, राज्य सभा में से पारित एक बिल आया, तो वो खतम नहीं हुआ, वो राज्य सभा से पारित हो गया है, पर अभी अभी लोग सभा में भाच्चित चल रही थी, चडचाय चल रही थी, अभी कुछ हुआ ही नहीं, पर भंग हो गई, तो पिरो जीरो हो गया, नए सिरे से सब काम करना पड़ता है, हाँ, बिल खतम कौन सा, लोकसभा वाला, पर राज्यसभा ने पारित क्या, वो एज़िटी जिन्दा है अभी, विलकुल वो अगली लोकसभा में जाएगा, नहीं आया उत्तर, भारत का राष्टपती ऐसे स्थान पर, जिसे वो ठीक समझे है, संसत का सत्र बुला सकता है, जगव अडल सकता है, भारत का सविधान, एक वर्ष में संसत के तीन सत्रो का प्रावधान, उसने बस कहा है, गैप छे महिनों से ज्यादा का ना हो, तो दूसरा वाला तो गैरेंटेड, अब एक पे तो जगड़ा कतम हो गया, अब खेल तो पूरा तीन पर है, एक वर्ष में दिनों की कोई निउन्तम संक्या निर्धारित नहीं है, जब संसत का चलना यह सा कही नहीं लिखा हुआ है, आंसर आएगा, केवल और केवल, पहला और थीसरा, पीठासी नदिकारी सदन में जो भी चेर्मेन होता है, वो पीठासी नदिकारी, लेकिन सही कहें, तो जो कुड़सी पर बैठा, वो पीठासी नदिकारी, अब हो सकता है जो उरी चेर्मेन थे वो नहीं है, तो जो उपाध्यक्ष था वो आया, उपाध्यक्ष भी नहीं है, तो जो दस लोगों का कोरम बनाया जाता है, दस लोगों में से कोई भी बैठ सकता है, तो पीठासी नदीकारी की जगब प्रिसीडिंग ओफिसर ये वड़ ह होता है जो उस कुर्सी पर बैढ गया उसको वास्तविक रूप में वो सारी ताकत रहेगी आर्टीकल 89 और आर्टीकल 93 में 89 राज्यसभा और ये लोगसभा राज्यसभा का प्रिसीडिंग ओफिसर कोई और नहीं है पीठासी नदीकारी केवल निरनायक मत देगा लोगसभा के अध्यक्ष को लोगसभा अपने विशेश बहुमत से पत से अटा सकते और याद रखेंगे विशेश बहुमत से इने अटाने के बाद राज्यसभा का कोई लेना देना नहीं है पर राज्यसभा के पिठासी नदिकारी उपराश्ट बती को राज्यसभा के विशेश बहुमत तदा लोगसभा के सामान्य बहुमत से हटाया जाएगा Article 94, लोकसभा का कार्यकाल समाप्त होने के बावजूद भी, लोकसभा का अध्यक्ष तब तक अपना पदरिक्त नहीं करेगा, जब तक कि अगली लोकसभा अपने अध्यक्ष का चुनाउं, यह प्रावधान केवल लोकसभा अध्यक्ष के संबंद में हैं, लोकसभा के लोग सबात अत्वाराज्य की विधान सबा के निर्वाचन में जीतने वाले उम्मीद्वार को निर्वाचित घोशित किये जाने के लिए किये गए मतधान का कम से कम 50% अरे हमारे आँ तो जिसको जादा वोट मिल गए बली वो 21 परसेनी वोट किओ ना मिले हो तो चो 10 लोग उतरे थे चुनाव में एक व्यक्ती को 22 परसेन मिले एक को 18 मिले एक को 17 मिले एक को 14 मिले तो 22 थे इस वाला जीत गया हमारे आप 50% वोट पाप्त करने का कोई प्रावधा नहीं, ये कहा हैं, केवल राश्टपती के और उपराश्टपती के इलेक्षन में, भारत के सविधान में, अधीकतित उपबंदों के अनुसार, परंपरा के अनुसार, जनरली परंपरा ये कहती हैं, कि लोग सबा का जो च चेर्मेन, विपक्ष का रहे। लेकिन इस बार तो, चेर्मेन और वाइस चेर्मेन इस बार की लोग सबा में दोनों सत्ता पक्ष के इया है, तो कोई अनुबंद नहीं है, हां, पर ऐसी परंपरा थी, लोग सबा में अद्यक्षका पद बहुमत वाले का, पढ़ ये परंप 2012 लोकसवा अध्यक्ष के पद के विशय में, क्या वो राश्टपती के प्रसाद का हैं? क्या वो राश्टपती के प्रसाद परिंत हैं? मतलब कन्फम ए और सी तो, मतलब दूसरे को पढ़ने की जरुवत ही, यदि वह त्याग पत्र देना चाहें, तो उसे अपना त्याग पत्र उपाध्यक्ष को संबोधित करना होगा। आंसर आना चाहिए था केवल और केवल भी तीसरा। संसद ये विशेश अधिकार, प्रिविलेज, क्या विशेश अधिकार हैं? संसद में कही गई बात के लिए उस पर केस नहीं हो सकता। संसद में जो भी सत्र शुरू होता है उसके पहले, संसद में से तो कभी किसी को गिरवतार, और सत्र के पहले होने के बाद और खत्म होने का कुछ ताइम पिरेट दिया जाता हैं, एक विशेश सुईदा है, इसको कहते है प्रिविलेज, विशेश अधिकार, संसद के दोनों सदन उनकी समीती और उनके सदस्यों द्वारा प्राप्त विशेश अधिकार, उनमुक्तिया और छूट, संसद की गरिमा, स्वतंत्रता और स्वायत्ता की सुरक्षा करना, ताकि संसद, सांसद जनता के हितों का सदन में बिना किसी भय कें समूचित प्रतिनिधित्व कर सके, आर्टिकल 105 में वर्नित, विशेश अधिकारों का वर्गी करन, व्यक्तिकत अधिकार और सामूइक दो प्रकार से, एक तो पूरा सामूइक अधिकार हैं सदन का, कि वो चाहे तो किसी भी व्यक्ति को जो उपर देखने आया था कारवाई, उसको सामूइक रूप में कह दे कि इसको भगाओ, दूसरा व्यक्तिकत उनके अपने कुछ अधिकार है, सामूइक अधिकार सदन की रिपोर्ट, वाद विवाद, कारवाही, आदी मामलों में अन्य के प्रकाशन पर प्रती बन, सदन की अवमानना पर दंड, कारवाही से बाहरी व्यक्ति सहीत सदस्यों को निश्काशित करना, विशेश मामलों पर गुप्त बैठक करना, नयालय क संसत के कारवाही की जाच करने का कोई अधिकार नहीं है, सदन के सत्र के दोरान, सत्र आरम होने के 40 दिन पहले या समाप्ति के 40 दिन बाद तक, दीवानी मामलों में गिरपतारी स्टेवनमुक्ती, किसी भी सदस्यों को सदन के अनुमती के बिना, संसत की सीमा के भीतर पूरी तरह से एक सांसत है जो बहुत ही गुच्से के साथ बातचित करती है, करती है तो आप समझ गए, महुआ मोहित राजी, एक्रेसिवली बात तो, ऐसा कुछ भी ऐसा नहीं करना है कि मतलब उन पर कोई कारवाई हो या कोई भी किसी प्रकार की चीजे करें, गनपुर्त Sc subscribingiously मतलब कौरम, कौरम होता है, बाज भाई तेन, लोक सबा का वण भाई तेन अपन अलग है, मतलब मिनिमम इतने लोग रहेंगे तो ही कारवाई हो गी, अभी देखना कभी आप संसर टीवी में देखोगे, राज्यसवा में मेक्सिमम सीटे है, खाली है, झाओ बहुत इन रेरली ना आना हो ठीक समझ में आता है लेकिन तीन बार सत्र होता है और उसमें राज्य जबा में मैक्सिमम लोग पहुचे ही नहीं होते हैं खाली सीटे पड़ी होती है संसत की गनमुर्ती नियूनतम 10% गनपुर्ती के अभाव में उस सदन की कारवाई को पीठासी नदिकारी तब तक के लिस्तगित कर देगा जब तक कोरम पूरा आर्टीकल 105 संसत के सदस्यों को विशेश अधिकार प्रावधान करता है संसदो द्वरा सदन में कही गई किसी बात की विरुद्ध कोई नयाई कारवाई नहीं अब आते हैं कोरम का एक मामला जो 1976 में इंद्रा गांधी ने क्या कर दिया था 42 सविदान संचोदन में कोरम की शर्त को भी खतम कर दिया था कहा कि बोले जितने आएंगे तब भी सदन चलेगा मैं अकेली भी आ गई तो सदन चलाना पड़ेगा फिर 44 में उसको खतम किया कि ये ठीक नहीं होगा फिर ऐसे तो क्या होगा दो तीन लोग बैटे गए उधर अध्यक्ष को एक को बिठा दिया एक बहुमत पारित करना था पांच लोग थे तीन ने हाथ कड़े के ड़न हो गया तो ठीक नहीं होता भी मिनिमम वन बाई टेन त साइद मंत्री परिश्यद सब उन्होंने कोई विधयत लाया घेड सरकारी का मतलब सदन का सतस्य अब जरा धियां से सुन्हा एक विसे पीयगती है जो किसी मंत्री पद पर नहीं है पर वो बीजेपी का वेक्ति और वह बीजेपी की समय सरकार है उन्होंने लोगसबा में एक विधेयक लाया आप उन्हें क्या कहेंगे सरकारी या गैड सरकारी गैड सरकारी केवल मंत्री द्वारा पेश किया जाता है सत्तार उर्दल की नितियों को दर्शाता है संसद में इसका पारित होना तय है क्योंकि अगर ये पारित नहीं हुआ तो सदन का बहुमत नहीं है लेकिन जिसे विशेश दोती हाई हुआ तो मुश्किल हो जाती है कई बार संसद में पेश होने के लिए साथ दिनों का नोटिस देना पड़ता है, गेर सरकारी विदेक मंत्री के अलावा कोई भी पेश कर सकता है, स्तारवजनिक विशय पर विपक्षी नहीं सदन के व्यक्ति के मंतव्य को दर्शाता है, विचार को, संसद में पारित होने की उम्मी तोड़ी कम हैं और संसद में पेश करने के लिए एक महिने का नोटिस, वहां साथ दिन और यहां, पिछली बार दोनों सदन द्वारा एक नीजी विदेक उननीस सो सत्तर में पारित किया गया था, सर्वोच्चनियाले अपराधिक, अपीलिय, शेत्राधिकार, विस्तार अधिनियम, सोल यहां तो कोई भी पला लेकर आजाए, वो पारित हो जाता है, भारतिय दंड सहीता अधिनियम उननीस सो सड़ सट, यह सब पारित हुए है, मतलब यह मैं क्या बता रहा हूँ, यह वो प्राइवेट बिल हैं, जो भले ही प्राइवेट हैं, पर पारित हुए हैं, दो जार ब के दूसरे प्रकार है, साधारन विदेयक, धन विदेयक, सविधान संचोधन विदेयक, यह 368, यह 110, 110, और यह सभी प्रकार से, फिर अब कुछ भी हो, मतलब यह विशेष केटेगरी, यह विशेष केटेगरी और बाकी जो बच गया, वो सब ओनरी बिल होंगे, यह मंत्री परिशत की पुरुवनुमती, राष्टबती की पुरुवनुमती और पेश केवल मंत्री परिशत ही करेगा, यहां कोई पुरुवनुमती की जरुवत, कोई भी पेश, ठीक हैं, तो यहां पर थोड़ा सा अंतर याद रखेंगे, साधारन विदेयक, किसी संसत के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, किसी मंत्री के अलावा अन्य सदस्य के द्वारा भी लाया जा सकता है, राष्टपती के अनुशंचा की आवश्चक्ता नहीं है, राज्यसबा अधिक्तम छे महीने रोकेगी, फिर उसके बाद पास नहीं होगा, फिर ज्वाइन सेशन बुल पारित कर दिया, लेकिन लोगसबा नेना पारित क्या हो जॉइन सेशन में भी पारित नहीं होगा, छे महीने के बाद जॉइन सेशन राष्टपती द्वारा स्विकार हो सकता है, अस्विकार हो सकता है, पुनर विचार के लिए भी भेजा जा सकता है, सयुक्त बैठक 108 में लिखा हैं लोक्सभा का अध्यक्ष अतुवा उपाध्यक्ष ही इसकी और केवल ओडनरी बिल के लिए प्रावधान है धन्विदयक सविधान संचोधन विदयक के लिए ऐसा कोई प्रावधान साधारन बहुमत से विदयक पारिद होगा याद रहेंगे धन्विदयक के मामले मनी बिल के मामले में लोकसभा की ताकत खुले तोर पर राज्यसभा से ज्यादा है। लेकिन खुले तोर नहीं जगड़ा होता है तो ज्वाइंड सेशन तो कराना पड़ेगा तब जाकर लोकसभा पारित कर पाएगे। पर सविधान संशोधन के विधेयक में लोकसभा और राज्यसभा, अब अमेरिका में एक चोटी सी बात समझ लीजे, अमेरिका में केवल धन विधेयक को छोड़कर बाकी सारे विधेयक में लोकसभा और राज्यसभा, मतलब उनका लोर हाउस और अपर हाउस बराबर ताकत र कि मैंने आपको एक बात बताई थी गंतंत्र की, गंतंत्र में बहुमत इंपॉर्टेंट नहीं होता है, जरूरी क्या है, वो इंपॉर्टेंट नहीं होता है, इसका प्रमान क्या है, तो सविधान संशोधन विधेयक, इमेजिन करिये सविधान संशोधन विधेयक, लोक सभा क 545 लोगों के दो थी हाई लोगों ने बहुमत ने भेजा हैं, और केवल कितने लोग रोकने की ताकत रखते हुसे, मतलब बहुमत का इंपोर्टेंस वल्की जरूरी है या नई, तो ये गंतंत्र होने का प्रमान है, अगर हम लोगतंत्रिक होते जैसे बृतेन वाले, तो वहां तो पूरी तरह से पारित कर दिया, संसदने मतलब उनकी लोग सबाने तो मानी जार लिया जाता है, कि पारित हो चुका है, अपर हाउस के पास कोई ताकत ही नहीं है, थोड़ा सा ब्रेक ले लीते हैं, मेरातन क्लास आप लोग बहुत बहुत बहुतर तरीके से पूर सके, यदि आप 2024-2025 की प्लानिंग कर रहे हैं, 2024-2025 यदि आप एक प्रॉपर तरीके की गाइडलाइन, प्रॉपर तरीके से तयारी पूरा करना चाहते हैं, तो आप जुड़ सकते हैं अनेकेडमी के साथ, सवाल यह है कि क्यों अनेकेडमी, तो यह सब्सक्रिप्शन वैसा सब्सक्रिप्शन नहीं है, जैसे बाकी प्लेटफॉर्म में, कोर्स आप जब पर्चेस करते हैं, तो आपको एक टीचर और एक कोर्स दे दिया जाता है, यह एक ऐसा अनेकेडमी सब्सक्रिप्शन है, जिसमें आपको किवल एक टाइम लिमिट बाउंडेड है, बाकी कोई बाउंडेशन नहीं है, आप अपने सब्सक्रिप्शन में सारे टीचर की क्लास देख सकते हैं, एक अही सब्सक्रिप्शन पर जितने क्लासे चल रही हो सब देख सकते हैं, जितने टेस्ट हो रहे हो सब दे सकते हैं, अलग से सब्सक्रिप्शन नहीं लेना, इसी में आपको doubt clearing होंगे इसी में आपको complete classes मिलेगी multi educators मिलेगे और सबसे बड़ी बात आपको अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका तो यदि आप तयारी की planning करें और online platform ढून रहे हैं तो मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि इससे best और कोई नहीं पिछले दो वर्षों का अधबुत result आपके सामने हैं इस्क्रीन पर आप देख सकते 170 से ज्यादा टॉपर 2020 में और 197 टॉपर 2021 में अनेकेडमी ने दिये सबसे बहतरीन result और इस समय अनेकेडमी ने एक बहतरीन चीज किये जो खास करके उन विद्यारतियों के लिए जो गरीब है उन्हें लगता है कि वो क्योंकि अनेकेडमी सबसे बड़ा platform है online में जो सबसे ज़्यादा free material उपलब्द कराता है लेकिन कई बच्चों का कहना था कि भई हमें अनेकेडमी से classes चाहिए minimum price में तो अनेकेडमी लेकर आया है अनेकेडमी स्टोर इसके माध्यम से आपको GS, CSET और current affair की classes बहुत minimum price में ये recorded classes भी रहेगी, live classes भी रहेगी ये module type है module module किसे कहते हैं यदि आपनी YouTube पर बहुत कुछ कवर कर लिया लेकिन आपको दो सबसे कवर करने हैं तो आप अनेकेडमी स्टोर के माध्यम से कवर कर सकते हैं पर अगर आप complete preparation चाहते हैं complete preparation तो आपके पास है plus और iconic iconic क्या होता है iconic में आपको एक mentor अलोट किया जाता है जैसे मान लीज़े आप MK live refer code यूज़ करेंगे तो आपको दो mentor मिलेंगे एक mentor तो मिलेगा जो अनेकेडमी देगी और एक माए क्योंकि आपने MK live refer code यूज़ किया है तो हर महीने दो बार मैं आप लोगों से meeting करूगा और आपके personal doubt जो भी guidance शाहिए वो आपको देते रहूगा तो iconic जो है उसमें सारे plus benefit one to one mentorship discord नामक app पर doubt solving session होते है पूरी तरह से library आपको open library खास करके digital library और offline test भी इसमें उपलब्द कराई जाते है अबनेकेडमी offline mode में भी आ चुका English medium में वहाँ भी आपको offline के साथ ये पूरा online subscription प्लस वाला मिल जाता है प्लस में सारी चीज़े मिलेगी बस mentor नहीं मिलते हैं बाकि आपको C-set, GS, current affair, question test, series, doubt solving सारी चीज़े मिलती है material भी आपको लेना नहीं है सारा material आपको free of course लिया जाता है iconic में physical material मिल जाता है प्लस में आपको पूरा digital material मिल जाता है ताकि आप बेटर तरीके से तयारी कर सके MK-LiU हमारा refer code है यह क्या होता है भई? तो हमारा यह refer code आपको instant 10% discount और सबसे best offer उपलब्द कराता है साथी साथ MK-LiU में हम doubt clearing के माध्यम से आपको guidance उपलब्द कराते हैं mock test आप हमारे वाले test देते रहोगे personal mentorship हमारी तरफ से मिलती है और Unacademy के वो सारे benefit एक ही course में pre-mains interview सारी तयारी आपको उपलब्द कराई जाती है तो यह है Unacademy online platform भारत का सबसे best platform अगर आप इससे better platform ढूण पाए तो मुझे comments करिएगा बाकि आप लोग अपने मेरा थन class को पूरा देखिएगा मेरा दावा है कि इस class के बाद न केवल revision आपका better होगा बलकि इस class को आप 2-3 बार देख लीजे आप Indian geography में 10 में से 7-8 सवाल केवल इस class से यह attempt कर लें प्रॉपर याद करेगा इसके material को पीडियप को हमने इसी class में नीचे लिंक कर दिया है तो सभी को बे stop luck continue देखते चलिए मेरा थन class धन्यवाद 2020 का सवाल देख लीजे यह option है English आगे deadlock धन्यविदेयक के लिए तो कई जरुवती नहीं दूसराई हटा दो और साधारन तो होना ही चाहिए पहला होगाई सविधान संशोधन में भी आंसर आएगा केवल और केवल सविधान संशोधन विदेख हम पढ़ चुके कल ही दो प्रकार का था 368 भाग 20 एक विशेज बहुमत विशेज बहुमत प्लस तो अब सीधे आ जाते हैं धन्यविदेयक आर्टीकल 110 110 वाली बाते धन्यविदेयक की हैं पर उसकी बाते एक और जगह पर आएगी धन्यविदेयक की परिभाषा जिसके अंतरगत मुक्यतह करो को लगाना हटाना घटाना बढ़ाना भारत सरकार द्वारा धन उधार लेना या देना प्रमुक रूप से शामिल है मतलब जिसमें खुले तोर पर किसकी बात होगी पैसो की याद रखना शायद यहां सुधार दिया सरकार बगेड संसद की अनुमती के कोई टैक्स ना लगा सकती है ना हटा सकती है ना बढ़ा सकती है उसे हर बार किसकी अनुमती की जरुवत पड़ेगी संसद की बगेड संसद की अनुमती के नहीं 109 धन विदेक केवल लोगसभा में ही पेश होगा, राज्यसभा धनविदेग को केवल, क्या उसके बाद जोईन सेशन, मान लिया जाएगा पारित, धनविदेग का निर्धारन कोन करेगा, और लिखा हुआ था, कि लोगसभा का जो स्पीकर है, जिसको धनविदेग कह दे, उसे चैलेंज नहीं कर सकते, लेकिन दोजार बीस, दोजार अठ्रा आधार वाला, जो मामला था, सुप्रिम कोट ने का, तीक है बली धनविदेग है, लेकिन मैं आपको सूचित कर दू, कि मैं इसकी भी जाच कर सकती हूँ, मतलब नियायले ने फिर कह दिया, कि तुम कुछ भी संशोधन कर सकते हो, और मैं कुछ भी देख सकता हूँ, लोग सभा धनविदेग के संबन में, राज्य सभा की सिपारिश को मानने के लिए बात दे नहीं है, कोई विदेख धन विदेख नहीं माना जाएगा, यदि जुर्माने का अधिरोपन हो, किसी इस्थानिय प्राधिकारी या निकाय द्वारा इस्थानिय प्रयोजन के लिए, किसी कर को लगाना, घटाना, घटाना या बढ़ाना, मतलब जुर्माने लगते हैं तो उपनव फाइन हैं और किसी स्थानिया मतलब लोकल अथॉरीटी के द्वारा जो ओरा है वो धनविदेक का मामलाही नहीं वो तो लोकल अथोरिटी नॉर्मल तरीके से लागू कर देगी, धन विदेक या तो लोकसभा या विधान सभा की बात्चित, किसी विदेक के बारे में विवाद उठने पर वो धन विदेक है या तवा नहीं, लोकसभा के अध्यक्ष का निर्नय, अंतिम और अध्यक्ष के इ आईले में चुनोती नहीं दी जा सकती थी, लेकिन अब धी जा सकती हैं, लोकसभा में पारित होने के उपरांत उसे राज्यसभा के लिए भेजा जाएगा, 14 दिन के अंदर उसे स्विकूर्टी देनी होती है, अन्यता इसे राज्यसभा दोरा पारित माना जाता है, 117 एक में दो प्रकार के विधेयक हैं, वो सारे मामले जो धन से जुड़े हुए थे और अन्य, लेकिन 117 तीन में वो सारे विशय हैं, जिनका धन विधेयक से कोई लेना देना नहीं हैं, मतलब सबसे बड़े ज्यादा में वित्त विधेयक, फिर वित्त विधेयक 117 एक और उसके अंदर आ गया मनी बिल धन विधेयक 110, सबसे बड़ा है वित्त विधेयक पूरा 117, उस 117 में 117 एक अपले अंतर समझ लीजे, भई पैसो का विशय है, टेक्स लगाने और बाकी चीजों को देखे, तो नॉर्मल आ जाता है, लेकिन कुछ और भी विशय है, कि जैसे बैंक का खाता खोलने के लिए, कोई डॉक्यूमेंट अनिवार्य कराना है, तो बैंक वैसे प्रत्यक्षरूप से पैसों का लेंदेन तो नहीं है, लेकिन है तो पैसों की बात, तो वो धन विधेयक तो नह जाना हो, किन चीजों की जरुवत पड़ेगी, अगर कही पर राशन कार्ड के लिए किन चीजों को मेंडेटरी करना है, तो जहां डॉक्यूमेंटरी चीज़े आ जाती हैं, वो फाइनेंस वाले, और जहां सीधे पैसों की बात आ जाती हैं, वो धन वाले, मनी वाले, वित्त विदेग 1.117.1 का संबन आर्टिकल 110 में शामिल सभी विशयों के अलावा अन्य विशय से भी है, वित्त विदेग में उन सभी विशयों को शामिल किया जाता है, जो डायरेक रुप से वित्त से संबंदित होते हैं, जैसे सरकार का expenditure, सरकार का revenue, पर वित्त विदेग एक अनुचेद 117 में साधारन विदेग संबंदी प्रावधान भी शामिल है वित्विदेग एक धन विदेग में उल्लेकित सभी मामले सामान्य कानून के अन्य मामले भी केवल लोक सभा में आएगा राष्टबती की सिपारिश पर ही और वित्विदेग एक पर सयुक्त अलेना नहीं है ये पूरी तरह से अलग है किंतु धन संबंदी अन्य विशय समें शामिल है 110 में कोई निड़ना ही नहीं संचित निधी पर भारित हुए जैसे अन्य वित्वित्यम आमले शामिल है संसत के किसी भी सदन में पेश और ये पूरी तरह से क्या है साधारन तो 117 एक सो सत्रा थीनुष्यज मत गोईं उत्य Steward बयंक ने developed by 117 एक सो सत्रा थीन एक सो सत्रा तीन को समझ लो नॉर्मल है अब आते 116 एक इसमें दो टाइप कैं कुछ तो पूरे 110 वाले हैं और कुछ उसके अलावा है, जो 110 वाले वो 110 के नियमों का पालन करेंगे, लेकिन 117 के वो अलावा वालों में भी राज्यसभा को ताकत नहीं दी गई है, क्या कहानी समझ में आई हैं, पर 117 तीन में अयुक्त बैठक होगी, जैसा न ओर्डनरी बिलता, स्तारा कुछ प्रावधान वही रहेगा, धन विदेक और वित्त विदेक में क्या अंतर भी, तो धन विदेक को पारित करने की प्रक्रिया किस में हैं, और वित्त विदेक को पारित करने की प्रक्रिया 117 तीन में, यह आर्टीकल सिर्प 110, सिर्प 110, और ये 110 के साथ साथ, कुछ और भी है, मतलब बड़ा है लिकेवल लोकसभा में ही प्रतेक धन विदेयक, वित्त विदेयक है, लेकिन प्रतेक वित्त विदेयक, राष्टपती की पुरुवा नुमती, सयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं, राज्यसबा अधिक्तम 14 दिन तक और राष्टपती अनुमती देने के लिए बाद्य है। हाँ, मैंने कब का, मैं तो मना कर रहा हूं। अरे मैंने यहां बताया नहीं वो लिखा क्यूं। मैंने जो बोला भो बताया न मैंने। फिर अलग से मैंने का 117.3 नॉर्मल है, 117.1 जिसमें पूरे धनविदेग भी है और कुछ अत्रीक्त भी है। पर उसमें अत्रीक्त को भी वही सुरक्षा है जो धन्विदेग जैसी हैं फिर से आए बजट पर आए बजट का अर्टिकल 112 क्या हमारे सविधान में कही बजट हैं क्या लिखा हुआ है वाडशिक वित्तिय विवरन एनुवल फाइनेंशियल स्टेटमेंट आय और व्याय के विवरन कितने वर्ष का अब तीन वर्ष कोन से दो हजार तेइस चोबिस का बजट आया है तो तीन वर्ष बताए है option दे रहा हूँ मैं option दे रहा हूँ मैं मैं समझ गया हूँ सब 2021-22, 2022-23, 2023-24 ठीक है 2021-22, 2022-20, 2022-25, option D नन, A इतने लो और B इतने लो तो याद रखेंगे आंसर रहेगा इधर ध्यान से समझेंगे इसे बहुत देखो कई बार ये लिखा होता है उसमें कि बजट जो आता है वो आगामी वर्ष का पूरा लेखा जो खा है अब आगामी वर्ष मतलब तुम अपने दिमाग में ये सोचते हो कि अगला साल अगला नहीं फाइनेंशिल अगला साल और फाइनेंशिल अगला साल शुरू होगा एक अपरेल को तो अभी हम कौन से साल में जी रहे हैं हम पिछले साल में अभी अगला तो एक अपरेल को शुरू होगा इसलिए कभी भी याद रखना जिस भी साल का बजट है उस वर्ष को लेकर उसके पिछले पर जो सर्वे होता है सर्वे 2020-21, 2021-22 और 2022 इसमें 23-24 के बारे में चर्चाएं नहीं होती है तो सर्वे में बस एक साल और पीछे की बात रहेगी पिछली साल सरकार की आए पिछली मतलब ये वाला जो चल रहा है कितनी रही वर्तमान वर्ष में कितनी और अगले साल मतलब ये 24 में अब कितनी होगी आर्टीकल 112 Annual Financial Statement बजट को राष्टबती संसत के दोनों सदनों के समक्ष रखवाता है सरकार के आए विये के बारे में विवरन बजट में अनुमानित विये को दो भागों में पाटा गया है एक है संचित निधी पर भारित जिने कहते हैं expenditure charge on the consolidated fund और संचित निधी से किये जाने वाले याद रखेंगे भारित का मतलब जैसे संचित निधी से जो salary नहीं जाती है बड़े बड़े लोगों की तो उस पर चड़्चा होगी लेकिन और दूसरे में चड़्चा भी होगी और मत्रान विनियोग विधेयक पारित करवाये जाएंगे हर खडचे के लिए आपको विनियोग विधेयक लाना पड़ेगा भारत की संचित निदी पर कोन से भारित विया हैं? राज्यसभा के सभापती, उपसभापती, लोगसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, इनके वेतन भत्ते, इस पर आप चर्चा कर सकते हैं, बढ़ा घटा सकते हैं, लेकिन वोटिंग वोटिंग नहीं होगे. भारत सरकार के रिंड और ब्याज, इसमें आप क्या वोटिंग करेंगे? उच्च नियाले के नियादिश की केवल पेंशन, भारत की संचित निदी से, वेतन भत्ते, राज्य निदी से, उच्च नियाले क्योंकि हाई कोट, हाई कोट हैं, भारत के नियंतरक महालेखा अनुदान की मांग प्रस्तुत करने से पुर्व राष्टपती की, राष्टपती की मतलब मंत्री परिशन, संसद्वार अनुदान की मांग पारित जिसका नाम होगा, एप्रोप्रियेशन बिल विनियोग विदेयक, 114, विनियोग विदेक में किसी प्रकार का संशोधन, क् क्यों तो बस हा और नहीं वाली बातचीदे पैसे दे रहे हैं, क्योंकि सरकार बहुमत में है, राज्यसभा को बजट के संबन में कोई विशेश पावर नहीं, किन्तु विनियोग विदेयक को संसद के दोनों सद्नों दौरा पारित किया जाना अनिवार्य है, और दोनों जो धन विदेग था, उसमें हम टैक्स लगाने की बात की चडचा कर रहे है, वो कानून की बात है, विनियोग विदेग कोई कानून वानून नहीं है, पैसो की बात है कि वित्तमंत्री ने कहा, मंद्रेगा के लिए हम 12,000 करोड खर्च करेंगे, फिर इसका एक विनियोग व करेंगे, टेस्रीज चाहिए, टेस्रीज के लिए मुझे 6,000 रुपई चाहिए, पिताजी को फोन लगाया, पिताजी ने का कि मैं बात्चित में बीजी हूँ, बाद में लगाता हूँ, तेड़ गंटे पिताजी का फोन आया, ठीक है 6,000 तुमारे अकान में डाल दिये, वि अधुकरसर का QIP प्रोग्राम भी जॉइन करना है, जिसकी पीस बीस अधार रहेगी, और यही पर मैं रहूंगा पीटी के बाद भी, पिताजी ने का अभी हम घर पे चडचा करेंगे, फिर तुमारे को बताएंगे कि यह संभव है की नहीं है, इधर बेटी की शादी का करने हैं, तो अभी बिल आया है, अब घर में चडचाय होगी, और वो बिल मतलब पैसे की बात नहीं है, पहले निर्नय लिया जा रहा है कि हाँ या ना, तो वो है तुमारा मनी बिल, पर तुमने अब मनी बिल जैसा वित्त वी धेक ले लेते हैं, कि यह कैसा बिल होगा, दिल्ली में प्रदूशन बहुत जादा है, क्या मैं कुछ समय के लिए घर जाओ, अभी भाडा किराया तो चालू रहेगा, मामला सीधा पैसो का तो नहीं है, लेकिन किराया तो देना है, जब तक पिताजी नहीं कहेंगे, तब तक जाओगे कैसे, तो यह है तुमारा पाइ अनुमति, बाकी किसी चीज का चड़चाए नहीं है, भारत की संचित निदी पर भारित वे भारत की संचित निदी से किये जाने वेले वे, जिन अनुदान की मांगो के रूप में लोकसभा के समक्ष रखा जाता है, दोनों को मिलाकर विदेग का रूप दिया जाता है, जि वित्त विदेग में सरकार के व्याय के वित्त पोशन संबंदी प्रावदान है, खर्चो के प्रावदान है, एक विनियोग विदेग में धन निकासी की मात्रा और उसका उद्देश, मतलब कितना पैसा निकलेगा और क्यों निकाला जा रहा है, विनियोग और वित्त के रूप में वर्गी कुरूत किया गया, जिसे राज्यसभा की स्पष्ट सहमती के आवश्चकता नहीं होती, राज्यसभा इस पर केवल चडचा करके इसे लोटा सकती है, 31 सवाल पर आईए, 2018 का सवाल है, आंसर इजी है, सब अलग अलग है, धन विदेयक के रूप में सही नहीं है, अरे, गलत पूच रहा है, गंदेलाल लालियो, गलत पूच, यह तो सही है न? इंगलिज में देख लो, अकस्मिक निधी से पैसा निकालना हो, तो धन निधी, धन वी देख की जरुवत आई, वे, कंटिंजेंसी फंड तो, राष्टपती के नाम पर बनता है, और सीधा, राष्टपती की सला को देकर, पैसा खडच, धन विदेयक भारत की आकस्मिक निधी से, धन के वीनियोजन से संबंधित है, क्या? पूचा क्या है उसने? ये तो सही है न, कि किसी भी धन विदेख तब माना जाएगा, टेक्स को लगाना, उन्मूलन, माफी, परिवर्तन, धन विदेख में भारत का कंसुलेट फंड, आकस्मिक निधी की अभी रक्षा, मतलब उसको आपीस भरना, धन विदेख भारत सरकार दोरा धन के उधार देने, प्रत्याबुती देने के वीनियमन से संबंधित है, पर उसमें कंटिंजेंसी फंड से पैसा निकालने के लिए धन विदेख की जरुवत, वो तो किनके ना अगली बार जीतेगी या नहीं जीतेगी, तो वो पूरा बजट पेश नहीं करती, बलकि मोटे मोटे खड़्चे और थोड़ी बहुत भविश्य के खड़्चों को बता देती है, इसको नाम दिया जाता है इंतरीम बजट, इंतरीम बजट का मकसद है कि उस अल्पकालिक आ होता है, उस तरकार अंतरीम बजट पेश करती है, चुनाओ के बाद बनने वाली सरकार फिर पूर्न बजट, मतलब बजट कितनी बार आएगा, दो बार, एक तो चुनाओ से पहले है और एक चुनाओ के बाद, लेखा अनुदान, लेखा अनुदान मतलब वोट्स अन बन कर दिया क्योंकि अब तो जरूरत पड़ती नहीं, पर सवाल आया है तो हमें उत्तर तो निकालना पड़ेगा, इंगलिश नहीं है, सिदा अंसर है, इस्थाई सरकार लेखा अनुदान के प्रावधान का प्रयोग करती है, जब कि कार्यवाग सरकार अंतरीम बजट, ले और आना जाना दोनों है, दोनों ही बाते बिलकुल सही, वोट अन अकाउंट अब इसले बन कर दिया क्योंकि अब बजट किस तारीक को आ जाता है, एक तारीक को, और पेश और फाइनल हो जाता है पूरी तरह से, 31 मार्च तक, और जब है, तो वो पिछले साल के बजट के ख बजट पारित होता था, 15 अपरेल से लेकर 30 अपरेल तक, तो उस एक महिने तक, खर्चे के लिए पैसो के अनुमती, वोट अन अकाउंट कहलाता था, क्योंकि एक महिने के लिए भी तो सरकार चलानी है, एक महिना कोंसा, एक अपरेल से लेकर 30 अपरेल, जब तक कि बजट प महों मेरे लाल तुम इधर ध्यान दो ये वाला गलत है मतलब हाँ बट उसमें लिखा क्या है उसने धन्विदेक जो 110 में है वो टेक्स के लगाने उन्मूलन, माफि, परिवर्तन, रेगूलेशन से संबंदित प्रावधान है लेकिन केवल का मतलब है टेक्स से जुड़ेवे प्रामधावनों में धन्विदेक में भारत की संचित निदी और भारत की आकस्मिक निदी की अभी रक्षा पर अभी रक्षा का मतलब होता है पैसे निकालने के लिए नहीं भरने के लिए जैसे समझो कंटिंजेंसी फंड है और पता चला कि किसी शेत्र में भारत के कोई घटना हुई तो इमीडियेटली पैसा खर्च किया वहां खर्च करने के लिए धन विदेक का कोई लेना देना ही नहीं है पर पैसा खर्च हो गया है अब जब बजट जिस दिन आप लाओ जि अगर आपको अकस्मिक निधी 500 करोड की जगा 1200 करोड की करनी है तो आपको धन विदेक लाना पड़ेगा तो अभी रक्षा के लिए अभी रक्षा का मतलब है भरने के लिए थाली करने के लिए पैसों की अनुमती की जरुवत संसत की अर ये बड़ा सिंपल सवाल है अकस्म 50% गैरंटी के लिए तोचना ही नहीं पैसा निकालने के लिए धन विदेयक की जरुवत नहीं है पर भरने के लिए आपको तो विनियोग विदेयक के माध्यम से पैसा लाना पड़ेगा और धन विदेयक के अनुमती लगेगी निकालना तीन अकाउंट हमने अगर देखे हो अचानक समस्याओं को हल करने के लिए अगर उसे पैसा निकालने के लिए अगर हमें लाना पड़ेगा तो अनुमती मिलेगी नहीं फिर भी मुझे बताओ अभी इमीडियेटली कई घटना हुई सरकार को पैसे खर्च करने है और सत्र में नहीं है सदन तो फिर फिर तो पैसा ही नहीं कल पाएगा तो इसके लिए मुझे धन की ज़रौत नहीं डालने के लिए धन की ज़रौत पड़ेगी निकालने के लिए अनुमती की ज़रौत नहीं इसमें सोचना ही नहीं आंसर नहीं हो जाता, अगर सरकार का नया साल शुरू हो जाए, तो सरकार को बजट पारित होने के टाइम पिरेट तक, खर्च करने के लिए कुछ पैसा दे देना, पर अब क्यूंकि हमारा टाइम पिरेट अच्छा हो चुका है, मोदी जी ने बहुत अच्छा 2017 में रिष्टेप लि करना चाहिए, पर किसी कारणवच नहीं हुआ, तो फिर वोट अनकाउंट का प्रावधान तब रहेंगे, क्योंकि यह कोई रद नहीं हुए, यह तो है, यूज कप करने आप पे डिपेंड है, अब आते कुछ शबदावली पर, कटोती, तीनो कटोती जो प्रस्ताव है, त दबाव बनाने की कोशिश करते हैं, अगर कट मोशन पारित हुआ, तो सरकार के रहने की पॉसिबिलिटी कम है, तीन तरीके के कट मोशन है, एक को नाम दिया जाता है, पॉलिसी कट, इकोनॉमिकल कट और टोकन कट, पॉलिसी कट का मतलब किया आपका बजट ही हमें पसंद नहीं आया, और लोक सभाने बजट ही पारित नहीं किया, that means सरकार ने विश्वास मत हो दिया है, तोकन कट, नितिगत कट में बजट पारित हुआ कितने का, एक रुपय का, एक रुपय में कोन सरकार चला पाएगा, यहां करोडों लाखों प्रती दिन लग रहे हैं, तो सरक सरकार अपना त्याग पत्र देती और कहती कि मैं देश को चला, आप सम्हाल लीजे, फिर वो नई शिरुवात हो सकती है, यावी पक शरकार बनाएगा, दूसरा है, इकोनॉमिकल कट, जिसे कहते हैं, आर्थिक कट होती, यह केवल और केवल, बताने के लिए है कि आप ज्या कि आप आठ हजार करोड में काम करिये, तो इसको कहते हैं, इकोनॉमि, मतलब आपको कम खड़्चे करने है, तोकन वर समझ में आता है, तोकन आपने सुना होगा, कि मैंने एक जमीन बुक की और टोकन दे दिया, फोड़ा सा नमूने के रूप में, तो टोकन कट का मतलब मतल मानलो, पीटा सी नदिकारी ने अनुमती दी और टोकन कट पारित हुआ, तो आपको सौ रुपय कम मिलेंगे, इतने केवल, सौ रुपय, ये एक तरीके से दिखाया जा रहा है, मेसेज, कि अगर टोकन कट हम पारित करवा सकते हैं, महुदा है, तो तुम्हारा पॉलीसी कट भी पारित करने की हमारे अंदर, पर अभी हम ऐसा कदम उठा, एक तरीके से मेसेज करना कि आपका बहुमत सदन में नहीं हो रहा है, तो अभी तो हम तुम्हें भगा नी रहे, लेकिन भविश्य अगर हुआ, तो ये बहुमत खतम हो सकता है, जनरली इसको कहते हैं, नो कॉन Confidence Motion, इसे कहते हैं हलकी धंकी देना, और इसे कह देते हैं कि भी पैसो की बच्चत करना, प्रेक्टिकली समझ लीजे, मान लेते हैं कि पिताजी के पास कॉल गया, और आप ने कहां कि मुझे आइफोन लेना है, इसलिए एक लाग बीस अजार रुपए मेरे अकाउंड में है जल्दी डालिये, पहला पिताजी ने का बेठा, तुम्हें आइज भी बनाएं, तुम्हें आइफोन भी दे, तुम घर लोटाओ, इस अप्रूल अपॉल अपॉलीसी, मतला आंसर आगया, नीतीगत कटोती, पिताजी बड़े खुछ मिजास दे और अच्छा मूर था उनका पिताजी ने का दे कोई अच्छा नी कर रहे हो तुम, मैं तो दे दे रहा हूँ, लेकिन तुम्हें ऐसे खर्चे, मत करो, सौव रुपय काटकर पैसे अकाउंट में आ गया, मोबाहिल तो आ गया, तो टोकन कट, पिताजी ने का आइपोन की क्या जरूवत है, दस हजार तो ये हैं, एकोनौमी कट, एकोनौमी में आपको बच्चत का संदेज दिया जाता है, तोकन में आपको सला दी जारे कि अच्छा नहीं कर रहे हो, पर नितिगत कट में तो दिस अप्रूवल, पिताजी ने का तुम घर लोटाओ, तुम्हें ना हूपाएगा, पिर लेखा प्रत्यानूदान, बजट को पारित हुए बिना खर्च करने की लोकसबादवारा अगरीम प्रदान करना, प्रत्यानूदान, इसी आकस्मिक खर्च के लिए सरकार को, आकस्मिक का मतलब बजट में तो बोला नहीं, अचानक फिर पैसे मांगने लग गए तो उसको कहते हैं, प्रत्यानूदान, अपुआदानूदान, कोई ऐसा खर्च जिसका बजट में उल्लेक नहीं है, किन्तु बाद में परिस्तिती वश खर्च करना पड़े, लगबग एक जैसी हैं, पॉलिसी कट, एकोनॉमी कट, टोकन कट, वोट अन अकाउंट के वल खर्चों की आवश्यक प्रशनकाल, प्रशनकाल संसद का पहला घंटा, जिसमें सभी लोग सरकार से सवाल पूछते हैं, तारंकित प्रशन, जिसमें स्टार लग गए, उसका मौखिक जवाब देंगे, जैसे मानलीजे कि आप सदन में बैटे हैं, और मैं पीठासी अधिकारी हो, अब सरकार के लि जगातार वेकेंसी कम हो रही है, अब उने उत्तर दिया, सरकारी वेकेंसिया कम नहीं हुई है, बलकि अमनीजी शेत्र का प्रकटन बढ़ाना चाहते है, फिर आपने फिर से खडा कर दिया, सर फिर ऐसा क्यू हुआ कि पिछले तीन साल में UPSC की सीटे धीमे धीमे बढ़ र लिखित में बताओ, क्या मामला है, पर जब लिखित में आएगा तो आप पूरक प्रशन पूछोगें, पर यह बहुत अच्छा तरीका है, जो आकडे सरकार किसी को देना नहीं चाहते है, नहीं चाहते हैं, नहीं नहीं हैं और वो सांसद, वो आकडे उस तारंकित अतारंक किसी व्यक्ति नहीं दिये है, तो इससे सारे जानकारियों को जुटाई जा सकती है, तो आतारंकित लिखित उत्तर लेकिन कोई सप्लिमेंटरी कोश्चन नहीं रहेंगे, अल्प सूचना का प्रशन अविलंबिय लोक महत्व से संबंदित मौकिक उत्तर अनुपुरक, शु पूच लिया, आदे घंटे की चर्चा तारंकित अतारंकित प्रशनों के उत्तर के संबंद में इस पस्ठी करन मांगा जा सकता है, अल्प कालिक चर्चा सारुजनिक महत्व के प्रशन पर सदन का ध्यान आकर्शित करने के लिए, ध्यान आकर्शन प्रस्ताओ, सब रोको औ पहले इस पर बात करो, अव इलंब लोक महत्व किसी मामले के और मंत्री का ध्यान आकर्शित करने के लिए, और इस्तगन प्रस्ताओ, देश के किसी गंभीर और महत्व पुन समस्या पर चर्चा, अतुवा सारुजनिक महत्व के अती प्रशन पर बहस, अन्य दैनिक गती व कर्शन में, मंत्री महत्व ऐसे कहिए हैं, वो सब चीजे छोड़े और पहले इस बात का जवाब दे, मतलब मंत्री का ध्यान, अल्पकालिक चर्चा, कुछ ऐसे मुद्दे हैं, जो बाकी दैनिक काम तो चलते रहेंगे, वो भी चलने दीजे, लेकिन इस पर भी बात सुन ल आएंगे, इसमें पूरे काम, इसमें मंत्री महोदय का ध्यान आकर्चे, 2020, UPS से काईए है, पबलिक फाइनेंस पर कंट्रोल कैसे करता है पारलियामेंटरी, पांच हैं, और ऐसे सवाल मत छोड़ा करिये, कोई न कोई एक या दो तो गैरेंटेट तुमें पता होगा ही, तो एलिमनेशन बहुत महत्वपुर्न हो जाता है, पहला तो गैरेंटेट है, मतलब ये तो खतम कर दीजे कि सर, ये तो कॉम्पीडिशन में हाई नहीं, विनिय लोग विधेयक पारित होने के बाद ही, भारत की संचित निदी से ये तो गैरेंटेड, दूसरा तो वै, तो दूसरा तो सब में आ गया, तीसरा भी, नहीं, तीसरे पर विवाद है अभी, अनुपूरक अनुदान, तथार लेखा अनुदान का प्रावधान, संसदिय नियं रखने के काम आती है, हाँ भी, अनुपूरक अनुदानों में भी पर गैरेंटेड ने, आगे ओर पड़ते हैं, संसदिय बजट कार्याले द्वारा, समस्टीगत आर्थिक पुर्वानुमान, तथा व्येहेतु, सरकार के कारिक्रम का एक नियत कालिक, अथवा कम से कम मध्य वडशिय पुंद्रावलोकन, हमारे देश में ऐसा बीच में पुंद्रावलोकन नहीं होता है, अभी कोई राज्यसभा में आप पार्टी का नहीं था, मिम्बर आप पार्लियामेंट, शीतकालिन सत्र में वो बोल रहे थे, कि हमें मध्यानुमान शुरुवात करने चाहिए नई परंपरा लानी चाहिए, तो ऐसा हमारे देश में चव था तो, और इसी के साथ उत्तर तक हम पहुच गए, संसद में वित्तविदेक का प्रस्तुत किया जाना, एक, दो, तीन और, तो कभी-कभी ऐसा हो सकता है, कि हम कन्फ्यूज हो जाए, तो ज्यादा अगर रहें, तो जिसे इसमें पता नहीं था, अगला तो पड़ो, शायदोर क्लारिटी, मध्यवडशिये पुंद्रा अलुकन वाली हमारे देश में कोई बात्चीत, 2012, इस्तगन प्रस्ताव, इस्तगन प्रस्ताव भी देखाता, आमने नीचे, इस्तगन एक अलग चीज है, इस्तगन मतलब एक तरीके से कारवाई रोकना, ब्रेक, कटोती करना वाला तो होई नी सकता, तो कट मोशन है, विपक्ष के सदस्यों के मंत्रियों से सूचना प्राप्त करना, वो तो तारांकित प्रस्नों से भी हो जाएगा, आंसर आएगा, दोजार अंट्रा, धन विदेक के संबंध में वही वापे सवार, संसद में विदेयक पारित करने की प्रक्रिया, हर सदन में तीन बार चड़ चाए होती है, देख लो जरह, हर सदन में तीन बार चड़ चाए, सबसे पहले तो कोई भी विदेयक, मान लेते लोग सबा में आया, तो पहले उसको पेश किया जाएगा, बताया जाएगा, समझाया जाएगा, फिर उसमें समीतियों को सौब कर दूसरी बार चर्चा होगी और इस समय बहस होगी, सबी लोग अपने अपने मतों को, मतलब वोटिंग नहीं हो रही है, विचार रख रहे है कि इसको ऐसे करिये, इसको बदलिये, और फिर तीसरा फाइनली बहस के बाद, वोटिंग के लिए फिर पढ़ा जाएगा, तो तीसरी चर्चा में वो विदेयक पहले सदन से पारित, प इसके लिए सब लोग अपढ़कर आएंगे उसको, तो फिर वहां की जो कमीटिय उनको भी पहुचाया जाएगा, फिर उस पर बहस होगी दूसरे बार पढ़ने में, और बहस के साथ संशोधन भी कराये जा सकते हैं, और फिर तीसरे में उसकी वोटिंग होगी, अगर संशो संशोधन लोग सबा करना चाती है कि नहीं, यह राय लेनी पड़ेगी, अगर बिना संशोधन के हुआ, तो बो आगे बढ़ जाएगा, क्लिर है बातचीत? तो अगर मानलो संशोधन इनोंने पुना कुछ कर दिये, इनोंने पुना वापिस चडचाये जब तक कि दोनों लो तो पर एक साथ सहमत ना हो, विदेग प्रस्तूत करना जिसे प्रतम पठन कहेंगे, आर्टीकल 107 के नूसार धन या वित्त विदेग के भिन्न, साधारन विदेग किसी भी सदस्य द्वारा किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, जो सदस्य विदेग प्रस्तूत करता है, उसको एक महा के अग्रिम सूचना सदन के अध्यक्ष या सभापती को देनी पड़ती है, पर वो एक महा, नॉर्मल के लिए, सरकार के लिए साथ दिन, इसके बाद अध्यक्ष विदेग को पेश करने की तिति निश्चित करता है, निश्चित तिति के अनुसार विदेग को प important केवल पास होने के नजर से हैं, पर हमारे दृष्टी कोंसे तीसरे में केवल हाँ और ना की बात है. प्रस्ताव में किसी एक प्रस्ताव प्रस्तूत कर सकता है, विदेग पर सदन में तत्काल विचार हो, विदेग को सदन की किसी समीती को सोपा जाए, विदेग के बहस करता है और मत दान, माननो, जनता की सला के लिए बेजा गया, सला मिल गई, अब उसमें बहस शुरू हो जाएगी, सदन के सदस्य संचोधन प्रस्ताव पेश कर सकते हैं, संचोधन प्रस्ताव को स्विकार किया जा सकता है और स्विकार करना अधिकार, अध्यक्ष के अधिकार शेत्र में आता है तीसरा पठन विदेख को संपुर्ण रूप से पारित किया जाता है इस पठन में विस्तुरत बहस नहीं होती, नहीं संशोधन पेश होंगे, उपस्ती ततामत देने वाले बहुमत विधेक को सामुईक रूप से स्विकार कर ले, तो अध्यक्षतदन की ओर से विधेक पारित होने की गोशना, और अब वो लिग देगा उस पर, मानलो लोक सभा स पारित हो तो लिग देगा मनी बिल, तो मनी बिल मतलब 14 दिन में वापिस आ जाएगा, अगर उसने ऐसा कोई मेंशन नहीं किया, तो अब वो जो प्रक्रिया हैं, उससे गुजरेगा, इसके बाद विधेक को दूसरे सदम में भेजा जाता है, जहां लगबग समान यही चर् कानून या, sorry, एक्ट या कानून बन जाता है, लोगसभा की विशिश शक्ति अधन वी देख केवल लोगसभा में आएगा, अविश्वास प्रस्ताव केवल लोगसभा में, ज्वाइन सेशन में लोगसभा प्रभावी रहेगी, दो तरीके से प्रभावी, एक तो इसका जो चेर्मेन, प्रिसीडिंग ओफिसर, लोगसभा का अध्यक्ष उपाध्यक्ष होगा, और, जो 545 लोग, 245 लोग, टोटल कितना हो गया ये, 790, अब मुझे बताओ, 790 में साधारन बहुमत की जरुवत पढ़ती है, जॉइन सेशन में बस, इसका मतलब कितना हो गया, 395, पूरी राज्यसभा एक साथ विरोध कर रही हो, तब भी पारित हो जाएगा, तो इसका मतलब ज्यादा किसका इंपोर्टेंस है, राज्यसभा की विशिश शक्ति, राज्यसूची के विशय को राष्टियम हत्व का गोशित करना, 240, 300, अखिल भारत के सर्विसे, उप अटाने की प्रक्रिया केवल और केवल राज्यसभा में ही प्रारंब की जा सकती है, निम्नलिकित विशेश अधिकार में कौन से भारतिय सविधान के राज्यसभा को प्रदत किये जाते हैं, सभी का भी आ रहा हैं, राज्यका वर्तमान, राज्यशेत्र परिवर्तित करना, राज्यका नाम ये केवल राज्यसभानी संसत, संसत को राज्यसूची में नियम बनाने और एक अत्वा एकादी का खिल भारतिय सेवाओं का स्रजन करने, राज्यश्ट पती की निर्वाचन प्रक्रिया में संचोधन ऐसा, कुछ भी नहीं चुनावायों के क्रियावराब, आंसर आना चेहिए केवल और केवल भी, 2020, राज्यसभा की लोग्सभा के समान शक्तिया किस शेत्र में हैं, कटोती प्रस्ताव में तो खुले तोर पर, लोग्सभा सरकार को अटाने के लिए, नई अकिल भारतिय सेवाओं गठित करने के विशय में, राज्यसभा, लेकिन वो पूछ रहा हैं, बराबर, तो बराबर ताकत तो केवल constitutional amendment में हैं, राज्यसभा की आलोचना, भी बुराई क्या हैं, एक तरब तो आप कहते हो कि ये दूसरा सदन है, उच्च सदन है, पहली बुराई तो यही है, बनाया federal के लिए गया, और अब राजनितिक प्रभाव देखे जा रहे हैं, दूसरी बुराई ये देखी गई कि जो लोग लोग सभा में जीत नहीं पाते हैं, उन्हें राज्यसभा में बुला लिया जाता है, तीसरा है कि यह लगातार उन मुद्दों पर बहस नहीं करता जिसपे होना चाहिए, बलकि वो केवल राजनितिक प्रभाव मुद्दों प परियात, constitutional rights, केवल बराबरी की ताकत कहा है, constitutional amendment में, बजट में, धन विदेख में तो कोई ताकत ही नहीं, सरकार को गिराने में भी कोई ताकत नहीं, देश पर अनावश्यक, आर्थिक दबाव, राजनितिक हितों से संचलित सदन, पर समर्थन में भी बहुत से लोग हैं, स्पेशल ग्यान, इसका पहला प्रमान तो है कि उम्रही कितनी होनी चाहिए मिनीमम, थोड़ा ज्यादा मेच्वर लोग हैं, साहित्य जैसे बारा विशय में आते हैं, विदेख पर पुनर विचार का उसर, शाशन व्यवस्ता को निरंतरताव राज्यू का प्रतिनी देतों कौन से कतन सही है, पहले तो आप थीसरा अटा दीजे, थीसरा क्यूं? लोग सबा, राज्य सबा, और राष्ट पती, अब लडाई में दूसरा तो निकाल दीजे, एक का निर्नेलो, संग, राज्य शेत्रों का राज्य सबा में प्रतिनिधित्वन नहीं होता, क्या पदूचेरी और दिल्ली, यूनियन टेरिटरी से राज्य सबा में सदस्य जाते हैं? अरे लोग सबा में तो हई, साथ लोग लोग सबा में दिल्ली से जाते हैं, राज्य सबा में, क्या है? कोन? Sanjay Singh. तो अगर Sanjay Singh है तो इसका मतलब? तो तीसरा वाला? कोई भी ने खदम वान मतलब? तो उसने पूचा है नहीं जाते? उसने नहीं कहा है, ठीक है, ठीक. तो आंसर आएगा D, कोई भी नहीं. मतलब तीनों ही कथन, अब आते हैं बस लास ज्यादा नहीं बचा हैं, parliamentary committees. और हो जाएगा आराम से बहुत अच्छी तरीकी से, मुझे उम्मिद है कि कल जरुवत नहीं पड़ेगा, आज ही जीवन खतम होगा. पारलियामेंटरी committees. पारलियामेंट में दो तरीके की committee हैं, permanent, इस्थाई और तदर्थ, temporary जो किसी विशय पर बनाई जाती है. इस्थाई समीतिया सबसे पहली हैं, प्राक्कलन committee. सबसे बड़ी committee स्थाई में मानी जाती हैं, पर एक हमने पढ़ी थी चाहिद सबसे बड़ी committee, एक 31 लूगों की committee थी. यही हैं, नहीं यह 30 लूगों की हैं. मुझे इतना यादा रहे, 31 लूगों की हमने ओनलाइन देखी थी. विभागिय समीतिया जो थी. Departmental committee सबसे बड़ी होती हैं, लेकिन उसके बाद अगर सबसे बड़ी है तो, प्राकलन committee, 1950 में ततकालिन वित्तमंत्री जौन मताई की सिपारिश पर, लोगसबा के 30 सदस्य, राज्यसबा का कोई व्यक्ति, उसका कारण है कि estimate है ये, estimate मतलब पैसो का लेन देन. मंत्री समीति के सदस्य, का कार्यकाल केवल एक वर्ष के लिए, समीति का अध्यक्ष लोगसभा के अध्यक्ष द्वारा मनोनित, मनोनित का मतलब जिनको वो कह दे, समीति संसत के माद्यम से सरकार द्वारा प्राप्त किये गए धन के व्यक अनुमान की जाच करती है, समीती सुजाव देती है कि प्रशाचनिक दक्षता मित्व्यता के संदर्भ में क्या उपाय कि ये जा सकते हैं, समीती बता सकती है पैसे कैसे बचाये जा सकते हैं। तो आंसर आएगा क्योंकि चारों में Committee on Public Undertaking, Committee on Petition, आंसर आएगा Estimate Committee, फिर है Public Account Committee, अब Public Account और Estimate में क्या अंतर है? पुरी Auditing का काम करेगी और Estimate मतलब जो भी खर्चों के अनुमान बताए उसको देखेगी। अभी सरकार ने खर्चे नहीं किये। यहां करने के बात की बात है। समीती का अध्यक्ष विपक्ष का कोई सदस्य होता है, 1967 से परंपरा बनी हुई है। समीती का उद्देश यह सुनिशित करना की क्या धन प्राधीकृत रूप से खर्च किया गया या उसी प्रयोजन से खर्च किया गया, जिसके लिए प्रदान था। समीती भारत के नियंत्रक महालेखा परिक्षक की भी मदद लेती है। लोक लेखा समीती प्राकलन समीती दोनों को एक साथ कहते हैं, ट्विन सिस्टर क्यूंकि दोनों समीती एक दूसरे की मदद करती हैं, जहां सारुजनिक यानी सरकार के व्याय के अनुमान संबंदी हैं, वही लोक लेखा समीती मुक्यत सरकार के व्याय के लिए सदन द्वार प्रदान की गई राशी को खर्च को जाचना है, लोक लेखा समीती, सदस्ति कितने थे, तो पहला खता दीजे, सरकार के विनियोग सारे लेखाओं की जाच करना, और भारत के नियंत्रक महा लेखा परिक्षक के रिपोर्ट की भी, तो केवल किसको हटा दीजे, आंसर आएगा, 2017, जन्ता के प्रती सरकार की जवाब दे स्थापित करने में, लोक लेखा समीती के भूमिका की विवेच है, फिर है पब्लिक अंडर्टेकिंग, ये वो कमीटीज है, जो सरकार के कमपनियों में ध्यान देगी, 1964 में पहली बार बनाई गई इस प्रकार्य समीती संसत की तीनो वित्तिय समीतियों में सबसे बाद में गठित, 22 मेंबर 15 और 7, लोक सभा के संदर में समीती के सदस्यों का चनाओ, लोक सभा में एकल संक्रमनिय पद्दती से, राजज़ scrambled के सदस्यों को पीठासी नदीकारी म मनोनित करता है, समीति का अध्यक्ष लोकसभा, कि अध्यक्ष द्वारा मनोनित किसी भी केंद्रिय, इसमें शायद केंद्रिय मंत्री होते हैं, समीति के का प्रमु कार्य सरकारी उक्रम के प्रतिवेधन, अभी बने हैं कुछ जगह पर, हमने जो लेटेस करन देखा था, उसमे बीस और दस, फिर बिजनेस एडवाईजरी, इसको देख लेना इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रिविलेज कमीटी जो विशेश अधिकार देने वाली बातचीत है, दस सदस सिन्यूक्त होते दें, और है सब ओडिनेट विधान समीतिया, समीति का गठन उन्नीस सो मकसद से बनाई जाती है, संसदिय मंच, पारलियामेंटरी फोरम, ये नई चीज समझ लीजे, अधिक्तम इसमें 31-21 लोग सबा के 10 राज्य सबा के, क्या करेंगे ये लोग, सदस्यों के सदन की सदस्यता पर आधारित, सभी फोरम के अध्यक्ष लोग सबा का अध्यक्ष कि के संबन में उच्छे स्तरिय चर्चा के लिए एक तरीके से पॉली सिदे को ये है क्या, अगर हम इसकी बात करें तो पारलियामेंटरी फोरम एक तरीके से बुद्ध जीवी लोगों का समू है, जो पारलियामेंट से ही लिये जाते हैं, और चर्चा करते हैं कि स्विशय पर हम बेटर और क्या कर सकते हैं, सभी फोरम में जो चेर्मेन होगा वो लोग सभाका देख्ष होता है, लेकिन दो फोरम जो पापुलेशन पर बात करें और पब्लीक हेल्थ पर बात करें, उसमें राज्य सभा का उप सभापती इसको चुना जाता है, उप राष्ट्रपती न जन संख्या मतलब ये उनके तरफ चला गया, ग्लोबल वार्मिंग पर ये सब क्या चीज है भई, ये एक चल में हमारे देश के उन बुद्धजीवी लोगों के द्वारा निर्मित हैं, जिसे लोगों ने प्रतिनिधी बना कर भेजा हैं, और वह नीती निर्मान में प्रकार के मन चाहिए, फिर पारलियामेंटरी ग्रूप एक स्वायत निकाए उननी सो निकाएं सविदान सभा के प्रस्ताव दौरा इस्थापित, अद्देख्ष लोगसभा का उपाद्देख्ष येवं राज्य सभा का उपसभा पति, सदस्य दोनों सदनों के भूत पु लाता है, पार्लियामेंटरी ग्रूप, सला देने की ये बात करता है, राज्य विधान मंडल संग्षिप में ज्यादा चड़चाई नहीं रहेगी, 168 प्रतेक राज्य के लिए एक, अब विधान मंडल में दो सदन अगर हुए तो नाम होगा विधान सभा और विधान परिश लेकिन अगर कही पर नहीं है परिशद तो विधान मंडल का मतलब ही लिया जाएगा केवल विधान सभा से, राज्य पाल और विधान मंडल एक या दो सदनों से मिलकर बनेगा विधान मंडल, बिहार, करनाटक, महराश, तेलंगाना और यूपी में विधान परिशद है, हा विधान परिशद नहीं चलेगी, विधान सभा के सदस्यों की योग्यता भारत की नागरिकता हो, 25 वर्ष निउन्तम आयू, ऐसी अन्य योग्यता है रखता हो, जो संसत कानून बनाकर निरधारित करे, 170 आर्टीकल ये कहता है कि राज्य विधान सभा के सदस्यों की संक्या मेक्सिमम पान सो तक जाएगी और मिनीमम, लेकिन अपुवाध हैं, सिक्किम, होवा जैसे, जहां पर सीटों की संक्या, निउन्तम तीस चल जाएगी, पर चालित चालिस है यहां पर, SCST के लिए जन संक्या के अनुपात के आधार पर, मैं बता दू कि याद रखेंगे, SCST का रिजर्वेशन, इलेक्षन में सब जगह पर है, लोक सभा में भी हैं, विधान सभाओं में भी हैं, और पंचायतों में भी हैं, लेकिन OBC का आरक्षन कुछ राज्यों ने केवल पं पंचायतों में, है, नियुनतम वन थोड़, लेकिन लोग सभा के चुनाओ, विधान सभा के चुनाओं में, ना OBC हैं, ना महिला रिजर्वेशन हैं, रपीट कर रहा हूं मैं, SCST का रिजर्वेशन, कोई exception नहीं है, महिलाों का रिजर्वेशन सभी पंचायतों में, इस्ष पर वन थर्ड, OBC का रिजर्वेशन कुछ राज्यों ने किया है पंचायतों में, पर ऐसा कौन है जिनको लोकसभा और विधानसभा में रिजर्वेशन नहीं दिया गया, OBC और महिलाएं, क्योंकि महिलाओं के लिए विल आया है 2010 में, लेकिन वो पारित, अगर वो पारित हो तो फिर S.C.S.T. के बाद, फिर महिला ऐसी होगी, जिनको लोकसभा में भी, राज विधानसभाओं में भी, और पंचायतों में भी रिजर्वेशन मिलेगा, पर अभी महिलाओं को रिजर्वेशन केवल कंफम किसमें हैं, पर S.C.S.T. का रिजर्वेशन सब जगह पर है, जन्ता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचन और कार्यकाल पांच वर्ष, तो S.C.S.T. को पदुन्नती में भी, नोक्रियों में भी, विधानसभाओं, लोकसभाओं और पंचायत, सब जगह पर, आर्टिकल 352 के तद आपातकार लागू संसत कानून बना कर राज्य विधान लोकसभा के जैसे, विधानसभा उपाध्यक्ष, सभी प्रावधान लोकसभा उपाध्यक्ष के जैसे, फिर है राज्य विधानसभा की शक्तिया, राज्य सुची और समवर्ती सुची पर कानून बनाना, राज्य के मंत्री परिशत पर नियंत्रन, और राज्य के मंत्री प के पास है, जिन राज्यों में दो सदनी हैं, वहां विधान सबा अधिक प्रभाव शाली, obviously विधान सबा लोग सबा से भी ज्यादा प्रभाव शाली नजर आएगी किस नजर से, लोग सबा और राज्य सबा की तुलना करें उस नजर से, विधान परिशत को बिलकुल नहीं के बराबर ताकत दी गई है, किसके तहद बन सकती हैं? 169, पर शुरुवात कोन करेगा उस राज्य की? विधान सबा, पर अंतिम निर्णा किसका होगा? संसद का, विधान सबा दोरा अपने कुल सदस्यों के दोतियाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर, संसद द्वारा साधा विधान परिशत का गठन, विधान परिशत के गठन की शक्ती संसद के पास है, किन्तु पहल कोन करेगा? विधान सबा, विधान परिशत के सदस्यों की संक्या विधान सबा के मतलब 300 विधान सबा में सीटे हैं, तो ज्यादा से ज्यादा आप विधान परिशत कितनों की ब सदस्य संक्या 40 से कम, कितनी आयू है यहाँ? विधान सभा में, यहाँ, लोक सभा में, राज्य सभा में, सदस्यों का कार्यकाल, वहां भी राज्य सभा में, निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एक निर्वाचक मंडल, इलेक्ट्रोलर कॉलेज यहां भी बनेगा, विधान सभा, एक बटे तीन लोग अपनी तरफ से चुन कर भेजेगी, जो लोकल बॉडीज है, पंचायते और नगर निगम, वो एक बटे तीन अपने चुन कर भेजेगी, अब बच गया एक बटे तीन, उसके दो हिस्से हैं, तीन हिस्से हैं, एक बटे च्हे, एक बटे च्हे और एक बटे बारा, एक बटे बारा और एक बटे च्हे, देखो, यह हो गया कि नहीं, एक बटे तीन, LCM 12, 2, 1, 1, 4 बटे 12 मतलब, ठीक हैं, अब यहां ध्यान देना, यहां विशय वहां चार थें, साहित्य, विज्ञान, कला, समास सेवा, लेकिन यहां एक एक्स्ट्रा मिल जाता है, कॉपरेटिव मुमेंड खा, कितने लोग, एक बटे छे, फिर जिनका ग्रीजुएशन हुए, तीन साल या उससे ज्यादा हुए हैं, उनका अलग से वोटिंग मिलता है, और वो एक बटे बारा लोगों को चुनते हैं, और जो एक टीचर है, टीचर, जिनका तीन या उससे ज्यादा का कारेकाल हो गया हैं, उनको भी वोट का राइट मिलता एक बटे, बारा भाग चुन 1 by 3 legislative assembly, 1 by 3 local bodies, उधर आईए 1 by 12 graduate, 1 by 12 educator, teachers, और 1 by 6 manunit, अलग ही चीज है बिलकुल nominate, सब में चुनाओ है और इसमें बिलकुल अलग चीज है नोमिनेशन की, नोमिनेशन की आधार 5, साहित्य, विज्ञान, कला, कॉपरेटिव मुमेंट और सामाजिक सेवा, विधान परिशद 173 अहरताई है भारत का नागरीक 30 साल मांसिक रूप से असमर दिवालिया नहीं, जिस शेत्र से चुनाओ लड़ रहा हूँ, वहां की मदाता सुची में नाम होना चाहिए, राज्य पाल दौरा नामित होने के लिए व्यक्ति को संबंदित राज्य का निवासी होना चाहिए, राज्य विधान परिशत की शक्तिया क्या है, तो साधरन विदेक को ज्यादा से ज्यादा तीन महिने, जैसे हमारी राज्य सभा छे महिने रोकती है, सलाका धन विदेख 14 दिन के लिए लगबग वही शक्तिया जो इस्तती केंट्र में राज्यसभा के, लेकिन यहां राज्यसभा से भी बहुत कम्जोर है, वहां ज्वाइन सेशन होता, यहां ज्वाइन सेशन नहीं पुनः पारित करके भेजेंगे, अगर पुनः पारित करके भेजा तो एक महिने का वेट करा जाएगा, नहीं तो मान लिया जाएगा कि कानून राज्य में लागू हो गया, नहीं के बराबर पर रखा जाता है, बेकडोर इंट्री है, किसी को मुक्यमंत्री बनना हो, पर वो डाइरेक्ट चुना नहीं जा सकत तो ऐसे कर सकता है, महाराष्ट में हुआ था, अरे महाराष्ट में जो मुक्यमंत्री इसके पहले थे वो कोन थे, राज्य विधान परिशत के सदस्य थे, कई बार ऐसा हुआ है, राज्य की कार्यपाली का भाग 153 से 166 तक, प्रतेक राज्य के लिए एक राज्य पाल होगा क्या एक राज्य में दो राज्य पाल, 155 राज्य पाल की नियुक्ती, अन्य प्रमुक नियुक्ती की तरव यवहार में राज्य पाल की नियुक्ती, राष्ट पती के द्वारा प्रधान मंत्री के नित्रतों वाली, केंद्रिय बंत्री परिशत की सिपारिश, राज्य पाल की नियुक्ति के लिए कई विकल थे सविधान सभा के पास लेकिन सविधान सभा ने पूरी ताकत केंद्र को सौब दी क्यूँ एतियासिक रिकॉर्ड था एकता और अखंडता थी विभाजन का जो महसूस किया था अनुभव तो कहा की नहीं दूसरा वेक्ति अगर आ गया तो प्राबलब्लम हो सकती है केंद्र से ही मेंबर भेजने के लिए कह दो तो केंद्र सरकारी सारा निडवन यह लेती हैं भारत में राष्टपती के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति के संबन में किसका अनुसरन किया हैं 156 कार्यकाल 5 साल राष्टपती के प्रसाद अकेला 157 केवल भारत की नागरिकता और 35 साल, यहां एक और चीज, राज्यपाल का पद बिलकुल, उस विवाहित व्यक्ति के जैसा है, जो माता और पतनी के बीच में सेंडविच बना हुआ है, अगर वह माता का पक्षले, तो फिर पतनी कहती है, कि भई तुम तु केंद्र की तरफ वह जुके हुए हो, और अगर वह पतनी का पक्षले, तो माता कहती है कि तुम तो बैल बन गए हो, इसका मतलब यह हुआ कि वह एंद्र की तरफ से पिर नाराजगी को जेलेगा, रियल में बड़ा सववेदन शिल पद है और बहुत विवादास पद है, तो बहुत तकलीप पद है, 158 विधायक अत्वा सांसत को राजपाल के पद नहीं कर सकते, पर अगर कोई राजपाल बन गया, तो मान लिया जाए कि उन्होंने विधायक या राजपाल खाली कर दिया, आर्टिकल 158 वेतन राज्य की संचित निधी से, राज्य की 159 हाई कोट के मुख्य नायद समक्ष शपद, हाई कोट, आर्टिकल 154 राज्य की कारियपाली का शक्तिया राजपाल में यह थ, 166 राज्य की समस्त कारिवाहिया राज्यपाल, जैसे राष्टबथी के नाम पर होती थी, मुख्य मंत्रियों और ँन्लीमंत्रियों की आवंटन मंत्रियों की नियुक्ती मंत्रियों के आवंटन में राज्यपाल की भूमी का नाम मात्र किये वहां भी है। कुलाधी पती के रूप में राज्यपाल दोरा विश्विद्याले के ये थोड़ा विस्पेशल पद है जो केवल राज्यपाल के पास होता है। राज्यपाल राज्य विधान मंडल का अभिन्न अंगय उसके बगेर कोई भी बिल कानून नहीं बनेगा। सत्र को बुलाने, सत्रावसन करने, विधान सबा विक्टित करने की शक्ती, विधान मंडल के दो अधिवेशन के भी छे मां से अधिक कांत्राल नहीं होना ये जिम्मेदार है। राज्य विधान मंदल को संबोधित करना, राज्य विधान मंदल में अभिभाशन देने की ताकत, ये सारी वही बाते हैं, जो उससे जुड़ी हुए, बस एक दल बदल कानून, अनुसुची 10, 52 सविधान संशोधन, इयर 1985-86, 52 सविधान संशोधन, दस्वी अनुसुची, दल बदल के आधार पर हो गया, दल बदल देखो भई, क्या हुआ था, कि धीमे धीमे भारत में पद की लालसा में लोक पार्टी बदल रही थे, इससे लोक तंत्र कमजोडनी, आयाराम गयाराम तो इसके बाद हुआ है, एक मंत्र आयाराम गयाराम का वास्तवी करतो 1991-92 में आया, जब एक मंत्री ने सुभ एक पार्टी जोईन की, शाम को पार्टी दूसरी थी, तो इसले कहा गया कि ये तो पहुत खराब चल रहा है, लेकिन कानून तो बन चुगा था 1985-86 में, अयोग्यता का मतलब है, कोई विधायक या सांसद अपनी च्छा से उस राजनितिक दल की सदस्यता त्याग देता है, जिस दल की सीट पर वो सदन में जीत कर आया था, तो उसका पद खतम, अपने दल के निर्देश के विपरीत, सदन में वोटिंग या वोटिंग करने के समय में अनुपस्तित, अब यहां एक बड़ मतलब वह जो वोट देगा जो पारटी ने कहा, वही वोट देना है, थोड़ा प्रावधान ये विवादा इसपद है, निर्दलिय सदस्य चुनाव जीतने के बाद, किसी भी राजनितिक दल की सदस्यता गहन कर ले, तो भी सदस्यता गई, और ये थोड़ा विवादा चलेगा, पर छे महने बाद कही गया, तो सदस्यता गई, ये थोड़ा बदमाशी भी जे महने का ये विविंडो क्यो दे रहे हो, इसलिए न, कि तुमने मनोनित किया है, तो मुझ बोले देखा, मैने आपको मनोनित किया सदस्यता, ले लो, तो ये थोड़ा सा गलत है, ये दे रहे हो, कोई जरुवत नहीं थी, फिर न, 91 वा सविदान संचुदन इसमें जोड़ा गया, कि जो भी व्यक्ति दल बदल के तहत, अयोग्य गोशित होगा, तो उसकी सीटो गई, पर हमारे देश में मंत्री बन सकता है न, बिना सदस्य वाला भी, छे महिनों तक के लिए तो कहा कि हम छे महिनों तक के लिए उसको मंत्री भी, क्योंकि क्या होता था, बात्ची दोती दी कि बोले, मेरी तो सदस्य चली जाएगी, चुनाव फिर से होंगे, बोले, गभरा क्यो रहे हो, छे महिने के बीतर चुनाव होंगे, तो में छे महिने का मंत्री पत्व ऐसे भ मिल जाएगा, तो थोड़ी मेचुरीटी दिखाई लोकतंत्र ने, और 91 वा कॉंस्टिशनल अमेडमेंट में क्लियर किया, कि उसकी सदस्यता रद होने के बाद, वह तब तक मंत्री पद्धारन नहीं कर सकता, जब तक वह चुन कर नहीं आता, यदि किसी राजनितिक दल, अपवाद देखना, दो तिहाई सदस्य किसी नए दल का गठन करे जैसे शिव सेना, अभी शिव सेना में दो पार्ट हो गए न, तो अब सवाल है कि कि किसकी सदस्यता रद हो तो सदस्यता किसी की रद नहीं होगी, पर निड़ने लेना है कि फिर ओरिजनल पार्टी अब इसकी रहेगी, त्या वो जो लोग अलग हुए उनकी या पिता जिनका, मतलब पुत्र जिनके पिता की पार्टी थी, किसी अन्य राजनितिक दल में शामिल हो जाते हैं, उन्हें दल बदल कानून के आधार पर अयोग्य गोशित नहीं होगा, अगर दो ती हाई का मामला है, मंत्री परिशत का आकार प्रधान मंत्री सहित लोकसभा की सदसंक्या 51 वा सविदान संचोधन, फिर उसके बाद ये बारा सदस्य मिनीमम तो रहेंगे, मल मेक्सिमम, अयोग्यता का निर्धारन कोन करेगा दल बदल में, पीठासीन अधीकारी, पर अंतिम निर्धान, पस यह एक बदमाशी क्या हुई? अभी तक सदन के सदस्यों की अयोग्यता का डिसिदन लेने की ताकत निर्वाचन आयोग की थी, लेकिन इस मामले में ताकत किसको सोब दी गई, और इस पीकर भी तो किसने किसी पार्टी का होगा, इसलिए सुप्रीम क वोटने कहा, हम उसके निर्णय की जाच करेंगे, दल बदल कानून के अंतरगत किसी सदस्य के अयोग्यता के निर्धारन की शक्ति विधान सबाया लोकसबा अद्यक्ष को है, दल बदल के संबन में सदन के अद्यक्ष दौरा दिये गई निर्णय को नैले में चुनोती दी 1292, किन्तु किसी सदस्य क्यायोग्यता के निर्धाने तो अध्यक्ष के लिए सपस्ट समय अधी, मतलब वो चाहे, तो रद्ध करने वाला जो प्रस्ताव है वो पारी थी, ना करे, मतलब ये भी बड़ा चेलेंजिंग है इसमें, तो एक नए बात चल रही है, अध्यक्ष को या शक्ती देना वर्तमान राजनिती गतिरोत का कारण, क्योंकि अध्यक्ष भी किसी ने किसी पार्टी से जुड़ा होता है, भारत के वर्तमान उपराश्टपती भी इस बात को सुईकार कर चुके हैं, तो अब हमारा ब्रेक और ब्रेक के बाद हम चर्चा करेंगे, न्या पाली का, थोड़ा सा ब्रेक ले लीते हैं, मेरातन क्लास आप लोग बहुत बेहतर तरीके से पूरा कर रहे हैं, इसे प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए, मैं आपका दो मिनिट का समय लूगा, ताकि आपको आने वाले समय में एक बेहतर तरीके की जानकारी मिल सके, आप जुड़ सकते हैं अने के साथ, सवाल यह है कि क्यों अने के डमी, तो यह सब्सक्रिप्शन वैसा सब्सक्रिप्शन नहीं है, जैसे बाकी प्लेटफॉर्म में, कोर्स आप जब पर्चेस करते हैं, तो आपको एक टीचर और एक कोर्स दे दिया जाता है, यह एक ऐसा अ से चल रही है, वो सब देख सकते हैं, जितने टेस्ट हो रहा है, वो सब दे सकते हैं, अलग से सब्सक्रिप्शन नहीं लेना, इसी में आपको मटेरियल मिलेगा, इसमें आपके डाउट क्लेरिंग होंगे, इसी में आपको कम्प्लीट क्लासिस मिलेगी, मल्टी एजुकेट मिलेंगे और सबसे बड़ी बात आपको अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका तो यदि आप तयारी की प्लानिंग कर रहे और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ढूंड रहे हैं तो मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि इससे बेस्ट और कोई नहीं पिछले दो वर्षों का अधबुत रिजर्ट आपके सामने हैं इस्क्रीन पर आप देख सकते 170 से ज्यादा टॉपर 2020 में और 197 टॉपर 2021 में अनेकेडमी ने दिये सबसे बेहतरिन रिजर्ट और इस समय अनेकेडमी ने एक बेहतरिन चीज किये जो खास करके उन विद्यारतियो के लिए जो गरीब है उन्हें लगता है कि वो क्योंकि अनेकेडमी सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन में जो सबसे ज्यादा फ्री माटेरियल उपलब्द कराता है लेकिन कई बच्चों का कहना था कि हमें अनेकेडमी से क्लासेज चाहिए मिनीमम प्राइस में तो आयू क्लासेज भी रहेगी ये मॉड्यूल टाइप है मॉड्यूल किसे कहते हैं यदि आपने यूट्यूब पर बहुत कुछ कवर कर लिया लेकिन आपको दो सबसे कवर करने है तो आप अनेकेडमी स्टोर के माध्यम से कवर कर सकते हैं पर अगर आप कम्प्लीट प्रिप् तो आपके पास है प्लस और आइकॉनिक, आइकॉनिक क्या होता है आइकॉनिक में आपको एक मेंटर अलोट किया जाता है जैसे मान लिए आप MKLive रिफर कोड यूज करेंगे तो आपको दो मेंटर मिलेंगे, एक मेंटर तो मिलेगा जो अनेकेडमी देगी और एक मैं, क्यो है उसमें सारे plus benefit, one to one mentorship, discord नामक एप पर doubt solving session होते हैं, पूरी तरह से library, आपको open library खास करके digital library और offline test भी इसमें उपलब्द कराई जाते हैं, अब अने केडमी offline mode में भी आ चुका English medium में, वहाँ भी आपको offline के साथ ये पूरा online subscription plus वाला मिल जाता है, plus में सारी चीज़े मिलेगी, बस mentor नहीं मिलते हैं, बाकि आपको C-set, GS, current affair, question, test, series, doubt solving, सारी चीज़े मिलते हैं, material भी आपको लेना नहीं है, सारा material आपको free of course लिया जाता है, iconic में physical material मिल जाता है, plus में आपको पूरा digital material मिल जाता है, ताकि आप बेटर तरीके से तयारी कर सकते हैं, MK lieu हमारा refer code है, ये क्या होता है बई, तो हमारा ये refer code आपको instant 10% discount और सबसे best offer उपलब्द कराता है, साथी साथ MK lieu में हम doubt clearing के माध्यम से आपको guidance उपलब्द कराते हैं, mock test आप हमारे वाले test देते रहोगे, personal mentorship हमारी तरफ से मिलती हैं, और unacademy के वो सारे benefit एक ही course में pre mains interview सारी तयारी आपको उपलब्द कराई जाते हैं, तो ये है unacademy online platform भारत का सबसे best platform, अगर आप इससे better platform ढूण पाए तो मुझे comments करिएगा, बाकि आप लोग अपने marathon class को पूरा देखिएगा, मेरा दावा है कि इस class के बाद न केवल revision आपका better होगा, बलकि इस class को आप 2-3 बार देख लीजे, आप इंडियन जोगराफी में 10 में से 7-8 सवाल केवल इस class से अटेम कर लें, प्रॉपर याद करेगा इसके material को, पीडियप को हमने इसी class में नीचे link कर दिया है, तो सभी को बे stop luck, continue देखते चलिए, मेरा दन class, धन्यवाद, 2011 से यह इसी लोग गलती कर दोगे आप लोग, जब तक की संसद की अनुमती नहीं होगी, भई अनुमोदन मतलब अनुमती, आंसर आएगा केवल और केवल, यदि वाडशिक संगिय बजट लोग सभादवरा पारित नहीं होता, policy, disapproval policy, आंसर आजाएगा कि वह बहुमत ही हो चुके हैं, लेखा अनुदान ये पढ़ चुके हम, 2012, भारत में संसद में इस्तगन प्रस्ताव लाने का क्या उद्देश, अभी हमने देखा इसे, निम्नलिकित कत्नों पर लोग सभा का ध्यक्ष ये भी हो गया था, विशेश अधिकार में कोन से भारत के हो गया नहीं भी, कोन सी विदिया भारत के लोक वित्तपर संसदी, 2013, 2013 के सवा, 14 दिन ज्यादा ज्यादा, वो तो अपनी मर्जी है वो लेना चाहे न लेना चाहे, 2013, थोड़ा जल्द बाजिनी प्रॉपर पढ़ा करो, पेशंस रखो, पॉलीटी में कई बार मतलब कई ओर चले जाते हैं, हटाने की कोई भी प्रक्रिया, अधीकती तो पूछ रहा है कि कोन सा स्तई है, देखो पहला वाला तो गलत है, ऐसे कई हैं, जहां पर हम एक ही राज्यपाल को, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए रख सकते हैं, भारत में राज्यों के उच्छ न्याले के न्याधिश, राज्य के राज्यपाल दोरा न्यूक्त किये जाते ठीक हुए से ही, जैसे उच्च्छ न्यायले के न्याधिश राष्ट्रपती द्वारा न्यूक्त किये जाते हैं, विधाई व्यवस्ता वाले संग राज्य शेत्र में मुख्य मंत्री की नियुक्ति उप राज्य पाल दोरा बहुमत समर्थन के आधार पर की जाती हैं। यूनियन टेरीटरी में ऐसा कुछ भी नहीं है। भारत का महा न्यायवादी सबसे पहले तो चार को हटाओ, ठीक हैं, लोगसभा की कारवाई में भाग ले सकता ये तो गयरिंटेड हैं, तो वन का तो जगड़ा ही नहीं। लोगसभा में बोल सकता है, ये भी गयरिंटेड हैं, मतलब तीन होना ही चाहिए। अब लडाई पूरी तरह से आई, वो किसी भी समीती का मिंबर आंसर आएगा केवल और केवल पहला और तीसरा। पहला और तीसरा ही हैं, चेक कर ले ना। लोग लेगा समीती का सदस्य नहीं, मित्र, सलहाकार, तहयोगी हैं, सदस्य होने का मतलब 2013 आंसर चेक कर ले ना। हाँ, 2013 का कुशन नंबर बारा ओरिजनल आंसर देख लेंगे, 2013, संसद अंतर राष्टिय संदियों को भारत के किसी भाग, अत्वा संपूर्न भारत में लागू करने के लिए कोई भी कानून बना सकती हैं। सी है, तीनों दिया हैं। नहीं, अभी वो मुझे नहीं बता लेकिन ये तीनों है आंसर। हाँ, अब इस पर आईए। ये दो सो थ्रेपन नहीं। आर्टिकल दो सो थ्रेपन। 252 क्या कहता हैं। दो या दो से अधिक राज्यों की सहमती। तो ये 252 नहीं, दो सो इसमें राज्य की स्विक्रोती की कोई जरुवत, मतलब बिना राज्य की सहमती के केवल उस संधी को पूरा करने के लिए। 2013 लोक लेखा समेती। हो गया था ये। 2013 संसधिय शाषन प्रनाली में पार्लियामेंट्री सिस्टम राज्य का अध्यक्ष राष्टपती है और मंत्री मंडल का अध्यक्ष प्रधान मंत्री है। दूसरा तो ग्यारेंटेड उसमें तो कोई डाउट वही पार्लियामेंट्री सिस्टम है। और अगर हम बात करें तीसरा वाला तो बिल्कुल पूरी तरह से हट जाता है तो आंसर आएगा। पर सही आंसर देखा जाए तो केवल दूसरा क्योंकि मंत्री मंडल के सदस्य संसद के बाहर का 6 महिने के लिए तो पर क्योंकि UPSC कहती ज़्यादा सही को चुनना है तो तो मेंबर आप दे काबिनेट और मेंबर आप परल्यामेंट मिनिस्टर होल्ड ओफिस तिल दे इंज्वाइ कॉन्फिदेंस इन पारल्यामेंट काबिनेट इस एड़ बाइड बाइड आप दे स्टेट तो अलग हैं दो हजार तेरा दूसरा तो गैरेंटेड हैं विधी निर्मा ने तु प्रस्ताओ के बारे में प्रधानमंत्री राष्टपती को सूचित करेगा पट अब यहां देखना मेरी बात ध्यान से सुनिएगा यहां UPSC क्या सोचेगी उसी की बात मान ली जाएगी क्योंकि पहला तो देखा जाए तो गलत है पर हमने देखा था इसके पहले उसने संसद को माना है कई बार कि उसनसद का मतलब बहुमत जब तक रहेगा लेकिन रियालिटी में पहला वाला तो गलत है देखे उत्तर क्या दिया है 2013 में दूसरा और तीसरा दिया है कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिलिटी नी वहाँ जनर्रल वर्ट था न निम्नलिखित कतनों पर बले ही सभापती ना हो लेकिनों सभापती तो होगा ही जबकि राष्टपती के निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के मनोनित सदस्यों को मतदान का कोई अधिकार नहीं होता उनको उपराष्टपती के निर्वाचन में मतदान का अधिकार होता है जी हाँ केवल और केवल दूसरा क्योंकि उपसभापती तो तदन का मिंबर ही रहेगा 2014 कौन सी एक सबसे बड़ी संसद्य हो गया भारत के सविधान में क्या हुआ अरे डी है न अरे उसमें क्या सोच अरे उसमें भी सोचोगे 2014 निमनलिकित में से किसी राज्य के राजपाल को दी गई विवेका धीन शक्तिया है मतलब अपनी मर्जी से राजपाल ये काम कर सकता है अपनी मर्जी से अपनी मर्जी से वो मंत्री तो तो दूसरा तो हटाई दीजे और जैसे ही दूसरा हट गया बाकी नभी आ रहे हो उत्तर तो आ गया है तो मंत्री क्योंकि प्रधान मंत्री हो या मुख्य मंत्री हो उन्हें अपना मंत्री परिशत चुन्ने की पूरी स्वतंत्र दा है दूसरा तो गयरेंटेड गलत है मतलब बी और सी को तो हटाई दो अब लडाई में देख लो the president shall make rules president shall make rules for the more convenient transaction of business of government of India and for the allocation among minister of he said business A answer हाथ खड़ा करें और D मुझे भी नहीं बताएं A answer है राष्टबती भारत सरकार का कार्य अधिक सुईदा पुरुवक किये जाने के लिए और मंत्रीयों में उक्त कार्य के आवंठन के लिए नियम बनाएगा आर्टिकल 77 लाल कह रहा है 2014 भारत में अविश्वास प्रस्ताव के विशय में निमनलिकित कतनों पर विचार कीजे भारत के सविधान में ऐसा अविश्वास no confident motions का कोई उलेक नहीं है और अविश्वास प्रस्ताव केवल लोक तभा में ही आएगा दोनों ही बाते हैं कोन से सही है क्या राज्यसबा में धन विधेयक को या तो अस्विकार करने या संचोधित करने की कोई शक्ति नहीं वो संचोधित कर भी लेती है तो वो स्विकार होगा जरूरी राज्यसबा अनुदानों की मांग पर मतदान नहीं कर सकती राज्यसबा में बजट पर चड़्चा चड़्चा मतलब तीसरा तो बिलकुल भी सही लडाई केवल निपहिन हैं दो पर cannot vote on the demand for grants नहीं तो मतदान मतदान आंसर आएगा पहला और दोसरा हाँ मतदान मतदान नहीं होगा जब संसत के दोनों ये तो 108 ईजी है अभी एक उधारन नहीं दिया था हमने आंसर आएगा केवल और केवल तंग की सरकार के संदर्ब में यूनियन गवर्मेंट पहले तो बजट कौन बनाता हैं? एकोनोमिक अफियर में भी बजट नाम से एक डिपार्टमेंट राजस्विभाग की कोई बात चीत तो पहला तो पूरी तरह से हैं दूसरा तो है ही लड़ाई तीसरे की हैं पब्लिक अल दिश्ट्रिबेंस मेट फॉम पब्लिक अकाउंट आलसो नीट द अथोराइजेशन आकस्मिक निधी डाइरेक लिए संचित निधी से पूरी अनुमती लेकिन पब्लिक अकाउंट में पारलिया में नहीं कार्य पालिक का की अनुमती एक्जीक्यूशन की अनुमती लगती है आंसर आना चाहिए देखते हैं केवल और केवल दूसरा फिर से रिपीट कर दू मैं कंसोलिडेट फंड संसद पब्लिक अकाउंट एक्जीकेटिव और कंटिंजेंशी फंड प्रेसीडेंट मतलब बस डाइरेक लिएक तरीके से हो जाता है वित्त सचिव का साइन लगेगा जिसमें 2015 कोन है रक्षा करने वाद केवल और केवल भारत का उच्चतम नयाल है विधान परिशत का आकार उसकी विधान सभा के अभी उधारन भी तो दिया था मैंने 300 अगर है तुदर 100 से ज्यादा किसी राज्य का राज्यपाल उस राज्य की विधान परिशत के सभापती को नाम निर्देशित करने वाली कोई ताकत ही नहीं है आंसर आएगा दोनों ही बाते भारत में संसद्य प्रनाली की सरकार है क्योंकि पार्लियामेंटरी सिस्टम का मतलब मंत्री परिशत का लोक सभा के प्रती सामुहिक उत्तर दाईत सत्रा वसन पर तो कुछ भी राज्य सभा में लंबित कोई विदेयक जिसे लोक सभा ने पारित नहीं किया है तो अभी तो वहां तक गया ही नहीं है तो उसका कोई लेना देना ही नहीं आंसर आएगा दोनों ही बाते है लोक सब स्वरी ये तो होई नहीं सकता है केवल और केवल राष्ट हित में भारत की संसद राज्य सुची के किसी विशय पर विदिक शक्ती प्राप्त कर लेती है यदी क्या लोक सबा का कोई लेना देना है आर्टिकल 249 राज्य सबा अपनी संपूर्न सदस्यता के साधारन बहुमत से कि राज्य सबा अपने उपस्तीत और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम 2017 भारत की संसत के संदर में निमलकित कत्नों पर विचार कीजे कई सारे विदेग पारित हो चुके बिल पारित हो चुके हम देख चुके है तो ये तो बिलकुल गलत है और गेड सरकारी विदेगा ऐसा विदेगा जो संसत के ऐसे सदस्य द्वारा प्रस्तुत किया जाता है जो निर्वाचित नहीं है बस वो मंत्री पद उसके बाज नहीं है दोनों ही बाते संसदिय स्वरूप के शाषन का प्रमुक लाब यह है इस बार नहीं तरीके देगो सवाल 2017 में तोला का जस्ट सेम है सवाल बस यहां क्या कर दिया इन्होंने कार्यपाली का विधान मंड़ तो मंत्री परिशत की जगव वर्ड यूज कर दिया एक्जिकेट उस सेम सवाल कट पेस्ट है क्या कहेंगे हम इसको कि यह कोई कॉपी पेस्ट नहीं है भारत की संसद किनके द्वारा मंत्री परिशत के क्रत्यों के उपर इस टाइप का सवाल भी आ चुका है 2000 हमने देखा था 11-12 में प्रशन पूछो सप्लिमेंटरी प्रशन पूछो इस्तगन प्रस्ताव इस्तगन अलग चीज है इस्तगन प्रस्ताव अलग है सब कुछ काम बन करो और इसी बात पर गौर करो आंसराना चाहिए तीनों ही बाते सही है वन तू थी होना चाहिए प्रशनकाल तो सबसे इंपॉर्टन है यह तो सोचना ही नहीं है नहीं है गारे गारेंटेड है इसमें सोचना ही नहीं है कौन सा यह तो हो गया था दोजार अठ्रा लोक सभा के सदस्यों के वोट का मुल्य राज्य सभा के सदस्यों के वोट के मुल्य से अधिक देखो मैं बताता हूँ अभी यह सही हो जाता बस एक शब्द जोड़ देता हूँ मैं नहीं नहीं क्योंकि भई एक तरफ पान सो पैतालीस है और एक तरफ दो सो पैतालीस है तो यह बात सही हो जाती लेकिन सभी MP का वोट एक ही होता है, तो ये सवाल पर ध्यान देना, अगर अगली बार UPSC चाहे तो क्या कर देगी बीच में, कुल लगा दिया तो obviously लोगसभा के मेंबर ज्यादा, तो वोटिंग का पावर भी उसके पास ज्यादा, लेकिन लोगसभा का, राज्यसभा का सभी का मुल्य बिलकुल बराबर है, नहीं, नहीं, मैं वो नहीं कह रहा हूँ, प्रस्न, प्रस्न, मैं प्रस्न बता रहा हूँ कि संचोधन करना हो, तो ये की बिंदू डाल दो और ये सही हो जाएगा, और वो शब्द क्या डाल दो बस कुल, क्योंकि obviously 545 और इधर 245, तब ऐसी situation में 545 और वोट ज्यादा होगा, आंसर आएगा केवल और केवल, 2018, ये कर देगा देगी मत पढ़ना, कनफिनर हो जाओगे, कोई एक पढ़ लिया करो, कि विधान सबाक अद्यक्ष यदी विधान सबाक का सदस्य नहीं रहता है, तो अपना पदरिक्त करना पड़ेगा, भई अगर आप सदस्य नहीं हो, तो हड़ जाओँ आसे, लेकिन अगर विगटन हुआ तो तुरंत नहीं छोड़ता, केवल और केवल पहला, ओवियसली संचित निदी पर जो भी खर्चे होते हो बीच में कम नहीं होते, हो गया है? शायद सवाल अभी जोड़े नहीं है, आई अब हम बात्चित कर दे जा रहे हैं, न्याय पाली का जुड़ी श्री, हमारे देश में राजनेतिक नजर से देखे, तो संगिय व्यवस्ता है, लेकिन न्यायिक नजर से देखे, तो एकात्मक व्यवस्ता है, यूनिटरी सिस्टम एकी कुरूत इंटीग्रेटेज जुडिश्री सिस्टम है, ऐसा क्यू कह रहे हैं? क्यूंकि अमेरिका में हर राज्य का अपना हाई कोट सुप्रीम कोट है, और फिर केंद्र का अपना एक सुप्रीम कोट है, जैसे हमारी हर एक राज्य की एक सरकार, केंद्र की सरकार, लेकिन यहां हमारे देश में हर एक राज्य में एक हाई कोट जरूर है, लेकिन किसी भी राज्य का अपना सुप्रीम कोट, बलकि वहां केवल और केवल एक ही सुप्रीम कोट है, याद रखेंगे कि नया धिश के पास भारत में हाई कोट और सुप्रीम कोट के पास पावर हैं, अपने सभी करमचारियों की न्यूक्ती करने की भी, क्योंकि यहां कार्यपालिका का इंटर्फेर अलाव नहीं है, जब भी हम बात्चित करेंगे भारत के जुडिश्री की तो तीन लेवल की जुडिश्री, डिस्ट्रिक कोट, हाई कोट और सुप्रीम कोट, लेकिन इसके अलावा बहुत से कोट है, जैसे आपने सुना होगा फैमेली कोट, फास्ट्रैक कोट, फिर आपने सुने होंगे ग्राम, न्यायाल है, लोक, अदालते, तो याद रखेगा कि यह सब विशेश प्रकार के प्रावधानों से बनाए गए हैं, कोट है, तो इन में किन कोट का महत्व कितने के बराबर है, वो इनके प्रावधानों क को पढ़कर ही पता चलेगा, ऐसी गैरेंटी नहीं ले सकते हैं, लेकिन ग्राम न्यायल है, उसके नाम से ही समझ में आता है, कि ग्राम के लेवल का है, तो अधिनस्त न्यायल है से भी निचला न्यायल है हो, तो सबसे पहले हम बातचीत करेंगे सुप्रीम कोट के बारे में, जो थ्री टायर जुडिस्री स्ट्रक्चर हैं, चैप्टर भाग पांच में, वही भाग पांच अध्याय आर्टिकल 124 से लेकर 143, भाग पांच याद रखो के हो, 124 कहता है कि संग की न्यायक शक्तिया पूरी तरह से exclusively सुप्रीम कोट में नहीं था है, अमेरिका के विपरीत भारत में एकी कृत न्याय प्रनाली है, ऐसा क्यों कि अमेरिका में उसके अपने सुप्रीम कोट भी राज्यों के है, एकी कृत न्याय प्रनाली के अधारना हमने कहां से लिह हैं? 1935 से, यहां एक बढ़ी बात, हम राजनेतिक रूप से बृतें से ज्यादा प्रेरीत हैं, लेकिन हम नियाएक रूप में अमेरिका से ज्यादा प्रेरीत हैं. हमारी न्यायपालिका, अमेरिकन न्यायपालिका के समान ही शक्तिशाली है, वो ब्रिटेन की जुडिश्री जैसी कमजोर नहीं है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में कलकत्ता में सुप्रीम कोट की स्थापना मतलब शुरुवात थी, इस्थापना 74 में हुई थी, 35 के अधिनियम के तद देश में संगिय न्यायलय बनेगा, ये क्लियर किया गया था, और तब दिल्ली में 1950 में न्यायलय की स्थापना शुरू हुई, स्वतंत्र भारत के सुप्रीम कोट का उदगाटन, 28 जन्वरी, 26 जन्वरी को सविधान लागू हुआ, और दो दिन के बाद ही नई दिल्ली में सुप्रीम कोट आया, सुप्रीम कोट ड्वारा ब्रिटेन के प्रिवी काउंसिल का इस्थान, क्योंकि अब हम आजाद हुए तो प्रिवी काउंसिल की रहेगी नहीं कोई बात, मूलता सुप्रीम कोट के लिए पहले कितने नयाधिश थे हैं, आज के दोर में 33 एक हैं चीप जस्टिस ऑफ इंडिया, जिने हम शौट में CGI कहेंगे, अगर हम बात्चीत करें तो पहले नयाधिश कोन ते CGI, इंपें, 73-34 में सुप्रीम कोट के पहले नयाधिश लॉडड इंपें, स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य नयाधिश एच जे कनिया, और सुप्रीम कोट के वर्थमान मुख्य नयाधिश थे, दीवी चंद्रचूर, और यह ऐसे न्यादीश हैं, जिनके पिता भी हैं, अलग क्या लिखा हैं? स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य न्यादीश, अरे वो, मार घाओगे, कनिया, तुम उसे घाओगोर कर रहे हो, इतर द्यांदो, मैं घाओ, क्या हो गया? डीवी चंदचुड के पिताजी भी ये बात ध्यान देंगे और उनके पहले के भी लोग, मतलब बहुत लंबी पीडी से इनका तम बंद रहा हैं, भारत में एक स्वतंत्र न्यायपालिका की जरुवत क्यों? सबसे बड़ा कारण स्वतंत्र न्यायप पालिका का भारत में फेडरल सिस्टम है, और फेडरल सिस्टम में केंद्र और राज्य के जगडे हो सकते हैं, और उसको सुल्जाने की लिए एक ऐसा व्यक्ति चाहिए, जो ना केंद्र से डरे, ना राज्य की बात करें, इसलिए भारत में एक स्वतंत्र न्यायपालिका की जरुवत है कारण बहुत से है fundamental rights है लेकिन अगर एक कारण चुनना हो तो federal system लोकतांत्रिक शाषन को सुचारू रूप से चलाने के लिए सविधान की व्याख्या करने के लिए कोई न कोई तो होना चाहिए जो सविधान का meaning बताए सविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित क करने के लिए और खास करके एक जो केश्वानन भारती मामला है उसी के बाद तो ये बात बहुत किलियर हुई कि सविधान की सर्वोच्चता कोन साबित कर सकता है सुप्रिम कोट है मूल अधिकारों की रक्षा के लिए वैसे मूल अधिकारों की रक्षा के लिए एक और विक सबसे महतपुर्ण संगातमत विवस्ता होने के कारण केंदरो राज्यों के मध्य विवादों के निप्टारे के लिए भारत में नियाएपालिका की स्वतंतरता सुनिशित करने के क्या प्रावधान है? कि भारत में किसी भी जज को यदी हटाना है, तो संसद की अनुमती लगती है, कोई कार्य पालिका का व्यक्ति उन्हें पद से बरखास्त, उनके वेतनों को बीच में कम नहीं किया जा सकता, और उसंचित भार से भारित होते हैं, साती साथ उन्हें हटाने के पूरे प्रावध जान किलियर है, कार्यकाल फिक्स है, सुप्रीम कोट में कसीमम 65 वडश, क्या सुप्रीम कोट में कोई टाइम पिरेड होता है, नहीं, अब मानलो कोई जज अगर मना 40 वडश में, तो सुप्रीम कोट का नहीं अधिश, पूरे 25 साल तक बना रहेगा, मतलब ऐसा कोई 6 वडश बहुमत से, पद से हटाया जाएगा, और विशेश बहुमत से पहले, राज्य सभा के मिनीमम, और लोग सभा के, इतने लोगों ने प्रस्ताव समर्थन करना चाहिए, नहीं, तो ऐसा नहीं कि कोई भी प्रस्ताव लेकर आ जाए, नयाधिश के वेतन संचित निदी पर भार विधाईका में नयाधिश के आचरन पर कभी बहस, कोलेजियम प्रनाली के आधार पर वर्तमान में भी नयाधिश की निवक्ति, कोलेजियम मतलब एक प्लस चार, टीजी आई और चार वरिष्ट, और ये जो सला दे देंगे राष्टपती को, वह बाध्यकारी रहेगी, ना कोई प्राप्त करता है, ना कोई वकालत, पर वो यूमन राइट कमीशन का चेर्मेन बन सकता है, पर अपुआत सुरूप, राज्यसभा के सदस्य भी बन सकते हैं। तुप्रिम कोट का नय अधिश, नियुक्तोने की योग्यता, तुप्रिम कोट के नय अधिश के लिए किसी भी हाई कोट में कम से कम पास साल तक जज रहे हो, किसी हाई कोट में दस साल तक कम से कम वकील रहे हो, या राष्टपती की राय में कानोन का बहुत अच्छा जानकार तीसरी बात मुझे नहीं लगती कि अब लागू होगी, क्योंकि राष्टबती की नजर में कुछ भी हो, जब तक की कोलेजियम की नजर में नहीं है, अगर कोलेजियम को लगा कि वो एक विशेशक्य तो उनको असजेश करेगी. मिनीमम एज की कोई योग्यता नहीं, अब मिनीमम एज का मतलब यह मत सोचना कक्षा चार का बच्चा, भई मिनीमम मतलब ऐसा कुछ नहीं है, कि कितनी उमर मिनीमम होनी चाहिए, 25 साल, 30 साल वाला विक्ती भी एंट्री कर सकता है, उच्चने आले के संदर में विधी विशेश परग्य की शर्त है, ना डिस्ट्रिक कोट में, ना हाइ कोट में, सुप्रीम कोट के अन्य नयाधिश की नियुक्ती, राष्ट बती द्वारा कोलेजियम सिस्टम से और चीप जस्टिस की नियुक्ती, वरिष्टता के आधार पर नियुक्ती ने वो परमपरा हो गई, निरनाए को मानने के लिए राष्टवती, हाई कोट के जजो की नियुक्ती भी, राष्टवती द्वारा सुप्रीम कोट के चीप जश्टीस और उस राजय के राजय के राजय पाल के परामश के बाद, लेकिन अधिनस्त न्याले का जज, हाई कोट के सलह के अंतरगत, उनकी परिक्षाय भी होती है वो जिसको हम कहते है जजो की जो परिक्षाय रहेगी निन्यानवेवा सविदान संचोदन 2014 में जो की शुन्य घोशित कर दिया गया जिसमें उन्होंने कोलेजियम शब्द की जगह क्या चोड़ दिया था नेशनल जुडिश्री अपॉइन्मेंट कमीशन तो प्रिम कोड और हाई कोड के नया अधिश की नियुक्ति के संबन में लेकिन अब यह शुन्य तो उस पर गौर करने की कोई जरुवत नहीं है क्या प्रधान मंत्री का अब सबसे सिंपल बात क्या वो जुडिश्री रिव्यू से बच जाएंगे बना कर दिया आप तो कुछ बचने वाला नहीं है आंसर केवल और केवल दूसरा भारत में यह परंपरा इस्तापित हुए कि सुप्रीम कोड के मुख्य नयाधिश का पदरिक्त हुने पर सुप्रीम कोड के कारिरत नयाधिश में वरिष्ट तब वरिष्ट तम का मतलब उम्र का नहीं एक्स्पिरियेंस मतलब उस सुप्रीम कोड में आने का सिक्वेंस वर्च 1973 में इस परंपरा का उलंगन किया गया था और तीन नयाधिशों की वरिष्टता का अतिक्रमन कर स्रिय जीत नात्रे को भारत का मुख्य नयाधिश ये घटना कप की केश्वानन भारती मामले से नाराज हो गए साथ अनुपाद छे तो जो साथ में तीन सीनियर थे उनको का तुम घर जाओ घर जाओ उनको बोला नहीं तो उन्होंने खुदी स्तिपा दे दिया तुप्रिम कोड के नयाधिश में वरिष्टता के क्रम में स्री अजीत नात्रे से उपर रहे स्री शेलेट, स्री ग्रोवर और स्री हेगडे ने अपनी वरिष्टता के अतिक्रमन के विरोध में त्याग पत्र दे दिया अजीत नात में चार खन्ना की वरिष्टदा का उलंगन किया गया, तो उन्हों ने भी इसके विरोध में पद त्याग पत्र दे दिया, देखो कल्पना करू समय कार्यपाली का कितनी शक्ति शाली थे, अब तो हिम्मतीनी कार्यपाली का में कि वो कोई ऐसा कदम उठा दे, उप्रियुक्त वरिष्टम न्यायधिश की ही, और जो उन्होंने बोला वो हमारे देश में एक प्रकार का कानून, सुप्रियम कोट के किसी न्यायधिश को पद से हटाना, तेखो इसको महाभियोग वर्ड ना कहें तो बेटर हैं, पद से हटाना कहें, महाभियोग बहुत स्पेशल प्रोस नहीं है, संसत के दोनों सदनों द्वारा अलग-अलग अपने कुल सदस्यों के बहुमत और उपस्तित मतदान करने वाले दोति हैं, मतलब स्पेशल मेजूरिटी की ज़रुवत, न्यायधिश जाच अधिनियम इसे किलियर करता है, सुप्रिम कोट के न्यायधिश को अटान जिसको वो हा भी कह सकता है और ना भी, यह प्रस्ताव यदि स्विकार कर लिया जाए तो फिर पिठासी नदिकारी द्वारा न्यायधिश पर लगे आरोपों की जाच के लिए तीन सदस्यों की एक कमीटी बनती है, तीन सदस्य में मुख्य न्यायधिश, अगर उनकी खिला तो सुप्रीम कोट कान्य न्यायधिश, किसी हाई कोट का मुख्य न्यायधिश तता एक प्रतिष्ठित, विधी विशेशग्य सम्मिलित है, यदि समीती न्यायधिश को आरोप मुयुक्त पाती हैं, तो सदन द्वारा प्रस्ताव पर आगे की कारवाई की जाती हैं, यदि दोनों सदन अलगलग प्रस्ताव को स्पेशल मेजूरिटी से पारित कर दे और फिर राष्टपती उस पर साइन कर दे, तो अब ये मान लिया जाएगा कि वह जज अब किसी भी प्रकार से पद पर नहीं रहा, एक ही सेशन में होता है, बिल्कुल ये भी इम्पॉर्डेन है कि एक ही सेशन पता चला है, कि सेशन तो नहीं खतम हुआ लेकिन भंग हो गया, तो फिर चीजे वापिस पूरी खतम हो जाती है, वापिस नए सिरे से शुरू करना होगा। उच्चतम नयाले के नयाधिश की नियुक्ती करते समय, भारत के राष्ट्रपती को भारत के मुख्य नयाधिश से विचार विमर्ष करना पड़ता, ये स्वायत्ता का मुख्य मुद्दा है, उच्चतम नयाले के नयाधिश को केवल भारत की मुख्य नयाधिश द्वारा ह गया है, नियादिश का वेतन भारत की संचित निदी पर आरोपित होता है, जिस पर विधान मंदल को अपना मत देना होता है, विधान मंदल का मभिप्राई ले जिस लेचर से है, भारत के उच्छदम नियाले के अपसरोर करमचारियों की सभी की नियूक्तिया, स्तरकार द्व भारत के मुख्य नयादिश्क के विचार भी मर्ज से नहीं, बलकि विए अपनी मर्जी से इसके लिए अलग से भढ़तिया, UP में परिक्षाय होती है, अलग-लग, हाँ मतलब कई प्रकार की परिक्षाय UP में, MP में, जो अपने अपने राज्य में हाई कोड देखरेक करता है, क्या पहली वाली बात है, कहीं से गहां तक पहला तो हो यह नहीं सकता है, और अगर पहला नहीं होगा, तो दो अप्शन दो अटाईए, दूसरी तो और भी बक्वास हैं, क्या ये वर्दन किया हैं, भारत के अब तीसरा तो गैरेंटेट सही है, लडाई चव थे कि, यदि किसी नियादिश के महाभियोग के प्रस्ताव को मतदाने तू लिया जाता है, तो विधी द्वारा पेक्षित है किये प्रस्ताव संसत के प्रतेक सदन द्वारा समर्तित हो, और उस सदन की कुल सदसंक्या के बहुमत द्वारा, तता संसत के उस सदन के कुल उपस्तित, और मद देने वाले सदस्यों के कम से कम, दो तिहाई मतलब चौथा ग्यारेंटेड होगा तो उत्तर आ जाएगा भारत में उप्रियुक्त प्रक्रिया अभी तक सुप्रीम कोट के किसी भी नयाधिश को पद से हटाया नहीं गया के वल एक बार लोग सबा में सुप्रीम कोट के नयाधिश स्री रामा स्वामी को पद से अटाये जाने के संबंध में कदाचार का अरोप लगातेवे प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था किन्तु प्रस्ताव पारित होता उससे पहले उन्होंने इस्तिपा दे दिया एक सम्म पुर्वक विदाई हो जाती हैं। तदर्त नयाधिश ये होता एक तरीके से कमी हैं। तो फिर भई ठीक है किसी जच को बुला लो। जब सर्वोच्च नयाले के किसी भी सत्र को आयोजित करने या जारी रखने के लिए जो पर्मनें नयाधिश है वो परियाप्त संख्या में नहीं है। भारत का मुख्य नयाधिश एक अईस्थाई अउधी के लिए सर्वोच्च नयाले के तदर्त नयाधिश के रूप में किसी भी हाई कोट के जच को नियुक्त तेंपररी जच जचों की कमी हो जाए सुप्रीम कोट में। वो असंबंदित उच्च नयाले के मुख या हाई कोट के रिटायर जजों से रिक्वेस कर सकता है कि वो थोड़े टाइम के लिए सुप्रीम कोट आकर काम समाले क्यूंकि काम ज्यादा और लोग कम है। ऐसी नियुक्ति किये जाने वाले वेक्ति राष्टबती की पूर्वसहमती होने पर ही किया। और राष्टबत कि संसत के पास सुप्रीम कोट की शक्ति बढ़ाने की भी पावर है लेकिन कम करने की पावर नहीं है। प्रारंबिक अधिकारी था। प्रारंबिक मतलब एक्स्कुलूजिव। केंद्रोर राज्य या दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवादों की सुनवाई केवल ये मामला किसी हाई कोट में भी लेकर आप नहीं जा सकते। वो तो इंटर स्टेट काउंसिल है सहमती आपस में समझोता वो राजनितिक लेवल पर लेकिन मान लोग की राजनितिक लेवल पर बात हल नहीं हुई तो आप मामले को कहां लेकर आओगे। फिर से रिपीट कर रहा हो इंटर स्टेट काउंसिल राजनितिक समानता हो वे लोग आपस में बातचित करने के लिए तयार तो उस मुद्दे पर एक काउंसिल बनाई जाती है, उसमें कोई नया धिश नहीं होते वे तो आपस के लोग मिलकर समस्या का समाधान ढूंड रहे, लेकिन नहीं मिला, तो 131, सवेधानिक मामले, उच्च नियाले के किसी निर्ने पर, चाहे वो दिवानी हो या फोशदारी, अगर आपको हाई कोट के निर्ने संतुष्ट नहीं कर रहे तो आप सुप्रीम कोट में अर्जी कर सकते हैं, कौन से उच्च नियाले की आरंभिक अधिकारिता में आते हैं, पहला तो ग्यारेंटेड है, अब अगर ऐसा हो जाए न, तीसरा भी खतम हो गया, क्यों? तीसरा का जगड़ा है नहीं, या तो दूसरा या चाहूता, कोई भी एक पता चल जाए, पहले आते हैं, दूसरे पर, संसत के किसी भी सदन या राज्य विधान मंदल में चुनाव, चुनाव आयोग, पर दो या दो से अधिक राज्यों के बीच हुआ विवाद, यूनियन टेरिटरी का तो मालीक भी केंद रही है एक तरीके से, अगर कुछ जगड़ा भी जाए तो वहाँ वैसे भी राज्य सरकार को कोई ताकत नहीं है, भूल गए, बार-बार दिल्ली परेशान कर रहा था, तो लिखवा दिया कि दिल्ली सरकार का अभीप्राय केवल उप राज्यपाल से रहेगा, तो ये तो बहुत खुल कर बात बता दी, कुछ भी कर लो, 2014, केंद्र और राज्य के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चदम नियाले की शक्ती कैसी है, अपीलिय तो नॉर्मल हाई कोर्ट से सुप्रिम कोर्ट जाना हुआ, एडवाईजरी सला देना हुआ, रिट वाला तो फंडामेंटल राइट्स पर आएगा, मतलब उनकी वह प्रारंभिक या मूल अधिकारिता में आ जाएगा, कोई ऐसा सिविल मामला जिसमें कानून के व्यापक महत्व का प्रश्न हो, तो आर्टिकल 133 के तहट कोई ऐसा प्राधिक मामला जिसमें अधिनस्त न्यायले को निर्नय को पलटते हुए, हाई कोट ने किसी व्यक्ती को मृत्यु दंडियाओ, कुछ विशेश मामले हुए तो बुला सकते हैं, इस प्रकार के मामले की सुनवाई सीरे सुप्रिम कोट समिक्षा कर सकता हैं मतलब सुप्रिम कोट अपने निर्नय को बदल सकता हैं, पलट सकता हैं और ऐसा हमने कई बार होते देखा हैं, 141 सुप्रिम कोट द्वारा दिया गया निर्नय संपूर्ण भारत में कानून की तरह सुईकार किया जाएगा और सभी ने आले उस निर्नय क आधार बनाकर फैसला सुना सकेंगे और राष्टपती सवेधानिक मामलों पर सुप्रिम कोट से सला मश्वरा ले सकता है लेकिन वो सला मश्वरा मानने के लिए वो बाद्यकारी नहीं क्योंकि उन्होंने खुदी सला मांगी है तो वहाँ बाद्यकारिता की जरुवत नहीं है सर्वोच्य नियालेक अभिलेक मतलब उनके सारे के सारे निर्ने बकायदा छापे जाएंगे और सभी हाई कोट और बाकी लोगों के लिए वह एक तरीके से दिशानिर देश है अर्दाद उनके द्वरा दिये गए निर्ने को किसी भी नियाले में चुनोती नहीं दी जा सकत आर्टिकल 32 रिट अधिकारिता फंडामेंटल राइट्स पर 5 रिट जारी कर सकते हैं जुडिश्री रिव्यू का मतलब है कि सुप्रिम कोट इस बात की ध्यान दे रहा है कि बनाया गया जो कानून है वह कही उलंगन तो नहीं कर रहा है किसका उलंगन constitutional बेसिक इस्ट्रक्चरी नहीं fundamental राइट्स constitution के किसी प्रोवीजन या फिर उनकी शक्ती का उप्योगनों ने ज्यादा तो नहीं कर लिया इन सभी की जाच करना आर्टिकल 13 और आर्टिकल 32 के सयुक्त प्रभाव के माध्यम से भारत सुप्रीम कोट में न्याइक पुन्द्राव लोकन की शक्ती ये बड़ा important point हमारे देश के सविधान में कहीं भी लिखा हुआ नहीं है कि सुप्रीम कोट को ऐसे न्याइक पुन्द्राव लोकन करने की ताकत है फिर कैसे पता चला 13 और 32 तेरा में ऐसा कानून नहीं बना सकते और 32 में मूल अधिकारों के सरक्षन के लिए रिट जारी करना 132 के अंतरगत सुप्रीम कोट को भारतिय सविधान की व्याख्या का अधिकार दिया और व्याख्या का मतलब होता है वो जो बताएं वही सचमान लिया जाएगा इस प्रकार आर्टिकल 228 भी राज्यो के उच्चनयाले को विधी की व्याख्या हे तुछ सशक्त करता है क्या व्याख्या केवल सुप्रीम कोट ही कर सकता है हाई कोट को भी व्याख्या करने का पूरा अधिकार है न्याईक पुन्द्रा लोकन के क्रम में सुप्रिम कोट पाच बातों की जाच करता है। अविधान की सर्वोचता की जगवर्ड आप चाहे तो लिख सकते हैं। बेसिक स्ट्रक्चर का उलंगन ना हुआ हो। भारत में न्याईक पुनरिक्षन का अर्थ जुडीशर रिव्यू। बताएं। विधियो और कारेपाली का आदेशों की सवेधानिक्ता के विशह में प्राख्यापन करने का न्याईपाली का बहुत गंदा हिंदी है। प्राख्यापन ये क्या वर्ड होता है। कहां से होता है। व्याख्या हो सकती हैं या उसको इसपश्टी करन कहना कह सकते हैं। कैसा शब्द है। The power of judiciary to pronounce upon the constitutionality of law and executive order। विधान मंडलवरा निर्मित विधियो के प्रज्ञान को प्रश्णगत करने का न्याईपालीका का अधिकार। प्रश्णगत तो कोई करने जाएगा। न्याईपालीका का सभी विधाय अधिनियम के राष्टबती द्वारा उन पर सहमती प्रदान किये जाने पुर्व पुनरिक्षन। ये तो बिल्कुल भी नहीं है। और न्याईपालीका का समान या भिन्वादो में पुर्व दिये गए स्वयम के निर्णए के पुनरिक्षन को हम न्याईग पुनरिक्षन नहीं कहते। वो तो अपने निर्णए बदल सकती है वो उसके पास पावर है। आंजर आना चाहिए था केवल और केवल। अब आते हैं न्याईप सक्रियता। सिधा आदेश दिया कि इमेडियेटली बस्तिया खाली करवाओ। तो इतने सरल नहीं होते कुछ जगह पर और इसका नुकसान क्या हो सकता है। फिर अवहेलना शुरू हो सकती है। लोग ध्यान नहीं देंगे। आप अपने महले में देखो, एक बुजुर्ग आदमी बार-बार चिलाते रहता है। तो फिर आप नाराज हो गए, पडोसिने का कुछ नहीं दरो, डेली का है। कोई तनाव मतलो, क्यूकि ज्यादा एक्टिविजम एक समय के बाद पिर आपकी महत्व को और आपके सम्मान को ठेश पहुचा सकता है। भई तीनों सेपरेशन में बराबरी में थे न, तो क्या कोई एक दूसरे को आदेश दे सकता था। पर अगर आदेश दे रहा है, तो इसका मतलब फिर एक सीनियर और एक जूनियर हो जाता है। भारत में निया इसक्रीदा के सिद्दान को सत्तर के दशक में पब्लिक इंट्रेस लेजिटेशन के माध्यम से शुरू किया गया जिसका नाम था जनहित याची का। पी आई यल यहां बता दू मैं पूरी दुनिया में भारत अकेला ऐसा देश है जहां ऐसी चीज अलाओ है। और पी आई यल में जो व्यक्ति तकलीप में वही सुप्रीम कोट जाके अरजी करे जरूरी है। कोई भी उसके नाम पर अरजी दायर कर सकता। यहां तक कि सुप्रीम कोट को ही लग जाए कि मुझे यह किसी ने कहा नहीं पर मैं करना चाहता हूँ। तो यह बहुत बड़ी पावर हैं जो पी आयल के माध्यम से विक्सित हुई। यह विधी का शाषन है कि विधी द्वारा इस्तापित उचित प्रक्रिया। उचित प्रक्रिया जबकि ऐसा कही था ही नहीं और यह होना इसलिए जरूरी था कि जब किसी देश में विधाई का अपने काम सही धंग से ना करें, कार्य पालिका में भ्रष्ट लोग बैठ जाएं तो जनता का विश्वास लोगतंत्र में डगमगा सकता है। तो उनके विश्वास को बनाए रखने और पॉलिटिकल इस जीरो को खत्म करने के लिए जुडी श्री को अपना आकार बड़ा करना पड़ जाता है। न्यायमूर्ती वियार कृष्णा आयर, पियन भगवती, ओचिनप्पा रेड़ी और न्यायमूर्ती डिये देशाई इस पियायल के लिए जनक माने जाते हैं। भारतिय सविधान या किसी भी कानून में इसकी कोई परिभाशा नहीं है। अंतरराश्टी स्तर पर भी ऐसा कोई उधारन नहीं है। ये भारत की अपनी फंडामेंटल कंसेप्ट है। जनीत याचिका सारुजनिखित की रक्षा के लिए मुकदमे का प्रावधान, इसमें या आवश्यक नहीं कि पीडित पक्ष सोयम अदालत में जाये, किसी भी नागरी क्या सोयम नहाले द्वारा पीडित के पक्ष में से सुना जा सकता है। फिर है जुडिश्री रिष्ट्रेन, न्याईक सायम। फिर आप उस बुजर्ग आदमी से कहते हैं कि दादा आप इतना चिलाया न करो, ब्लट प्रेशर बढ़ जाता है, अब आप आ के प्रयोग को सीमित करने के लिए प्रोत्साइद करता है। जोड देता है कि जब तक विधिया इस पश्रूप से असवेधानिक ना हो और न्याय धिशो को ने निरस्त करने से बचना चाहिए। न्याय लय को विधी की व्याख्या करनी चाहिए और नीती निर्मान में हस्त रक्षेप नहीं करना चाहिए पर अभी एक मुद्दा फिर खड़ा हो गया है हमारे देश के जो लौ मिनिस्टर है उन्होंने फिर से बेसिक स्ट्रक्चर पर आरोब लगाने शुरू कर दिये तो जगडे शुरू हैं आने वाले टाइम में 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 तयार रही एक सवाल बने गाही दूसरी बड़ी बात ये भी है इसका एक उधारन हम देख सकते सैयम का जो एक प्रशान भूशन पर एक रुपए का फाइन लगाया गया देखा जाता तो शायदो बड़ा धन भी दे सकते थे पर उन्हें सैयम बढ़ता कि नहीं वेक्ती भी सम्मानिय हैं और वो भी क उदूशी हुई कि क्या सजा दे दियेगे फिर आते हैं हाई कोट पर हाँ वह अलै जो अभी करंड में था तो सुप्रीम कोट ने का कि भै यह मामला मेरे पास न लाओ पार्रया मेंड के पास ले जाओ पार्रया मेंड को अधिकार है कि वह ऐसे चुनाओ की प्रक्रिया में क्या नियम बनाना चाहती है और सही भी है जहां पर चीजे मतलब उनके हाथ में नहीं है आप फिर भी उनके पाथ जाओगे तो वो भी चीज अच्छी नहीं है भाग छे किसमें आ गए अब हम हाई कोड 214 से 231 गठन स्वतंत्रता न्याईक शेत्र शक्तिया सब वड़नन है सविधान के आर्टिकल 214 के तत प्रतेक राज्य के लिए एक उच्छ नहाले की व्यवस्ता लेकिन सेवन्द कॉंस्टिटूशनल अमेंडमेंड संसत्दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही हाई कोड बना सकती है उच्छ नहाले के अधिकार का विस्तार केंद्र शाषित प्रदेशों पर भी किया जाता है भारत में अभी तक कितने हाई कोड आ गए हैं पच्चिस पच्चिसवा लेटेस्ट कहां देश में अभी कितने हाई हैं पच्चिस इनमें से चार ऐसे हैं जो एक राज्य के नहीं दो दो या उससे ज्यादा के हैं केवल दिल्ली, केवल दिल्ली ऐसी union territory है, जिसका अपना मतलब union territory का भी high court हो सकता है, जम्मु कश्मीर जो अभी union territory है, उसमें भी आ गया फिर, जम्मु कश्मीर में भी आ गया, sorry, पहले state आप तो union territory है, अन्य केंद्र शाशित प्रदेश विभिन राज्यों के उच्चनयाले के अधीन है, यह लग-लग वडशों में जो इस्थापना हुई है, कोई पूछेगा नहीं, अब एक और चीज, किसी किसी राज्य में high court की 2-3 benches है, तो benches ज्यादा हो सकती है, उसको मतलब यह नहीं कहें कि वो 2-3-3 high court है, high court तो कोई एक जगजे से MP का high court जबलपुर में है, पर उसकी बेंच इंदोर में भी है, ग्वालियर में भी है, UP का high court मुख्य रूप से है, प्रयाग इलाबाद high court ना, पर उसकी बेंच, बेंच है, तो बेंच का मतलब ही कुछ जज वहां पर जाकर निर् होंगे, ताकि लोगों की पहुच तक रहे, एक राज्य इतना बड़ा है, high court यहां था, तो यहां के व्यक्ति को इमेजिन कर रहे हो, केवल न्याय प्राप्ती के लिए दो दिन जाना पड़ता है, और दो दिन आना, तो हमने का अब यहां अइसा मत करो, फिर एक साइड में इधर भी बेंच बना दो, मतलब बड़े राज्यों में न्याय की सहूलियत के लिए, आर्टिकल 217, उच्च न्यायले के मुख्य न्यायदिश की नियुक्ति, राष्टपती द्वारा भारत के मुख्य न्यायदिश और उस राज्य के राज्यपाल से परामर्ष के बाद, high court में seniority की कोई बातचीत नहीं है, वहां तो सलाजो होगी वह है, इस प्रकार यदि दोया दोस्य अधिक राज्यों के साजा उच्च न्यायले में न्यायदिश की नियुक्ति, स्तंबंदित सभी राज्यों के राज्यपालों से परामर्ष लेने के बाद, तीसरे न्यायदिश मामला, एक मामले का नाम है, जिसका नाम है थर्ड जर्च केस, नाइंटी एट में उच्चतम न्यायले ने कहा कि हाई कोट के न्यायदिश की नियुक्ति पर उच्चतम न्यायले के मुख्य न्यायदिश को दो वरिष्टम न्यायदिशों से परामर्ष करना चाहिए फिर नयाधिश की योग्यदा भारत का नागरीक और यहाँ पर नयाईक कार्य में कितने साल का एक्सपिरियेंस या हाई कोट में 10 साल तक वो क्या रहा हो 10 साल निशेद 5 साल है कि 10 है 5 साल तक काई डोके डोगा सविधान में उच्च नयाले के नयाधिश की नियुक्ती के लिए कोई नियुन्तम आयू सीमा नि लेकिन यहाँ विधी विशेशग्य को आप जज नहीं क्या है कितना है 10 साही है शपत आर्टिकल 219 के दर्द नयाधिशों की शपत की विवस्तावरिया शपत कोन दिलाएगा गवर्नर यहाँ Chief Justice को राष्टबती वहाँ पर गवर्नर कार्यकाल 62 साल की उमर जब भी जैसे ही पूरियोगी रिटायर हो जाएंगे आयू के संबन में अगर कोई विवात की स्तती आती है तो राष्टबती अपना निड़ने से पहले भारत के मुख्य नयाधिश से परामर्ष कर इस संबन में राष्टबती का निड़ने अन्तिम राष्टबती को वह चाहे तो समय से पहले त्याक पत्र राष्टबती को त्याक पत्र तिसे प्रकार उच्च नियायाय लेके नियायदिशों को अब देखो यह चीज ऐसी है, ताधारन प्रक्रिया नहीं है हटाने की, मतलब अगर हाई कोट में कोई ऐसा जज पहुँच जाए, जो सच में सही अधारन तरीके से निर्णय न ले, तब भी आप उनको साधारनत हटा बहुत मुश्कील हो जाती है एक केस आपको याद होगा अगर तो हाई कोट के जज इन्होंने सुप्रिम कोट के जज के खिलाप ही गिरबतारी का हदेश दे दिया था बाद में उन्होंने पत से अटाया गया उन्हें क्योंकि हटाया मनलब दबाव डाला गया कि इस्तिपा दे दीजे किनको हाँ स्टेम सेम प्रोसेश हाँ तो भी सेम आएगा ओबियसली ए बराबर बी बराबर सी तो ए बराबर सी तो उचना ही नहीं है हाँ मैं भी जो कहरा हूँ ये बात समझ में आई है ये कौन से नहादिश थे हाई कोट के जिनोंने सुप्रीम कोट के नहादिश के खिलाब गिरबतारी का आदेश दे दिया फिर ये खबर पता चली तो फिर उन्हें गिरबतार किया गया था छे महिने के लिए जेल भी रहे हो हाई कोट के जज ये कोई साधारन नहीं सुप्रीम कोट के कुछ ऐसे कुछ भी तोड़ी कर लेगा उन्होंने बहुत गलत किया ना आप कोई अधिकार है कि हाई कोट का जज सुप्रीम कोट के जज पर कहे अवमानना का दिखा और एट्रोसिटी कानून के अंतरगत कहा था है किसी को याद नाम मुझे याद जितना हा रही है मैंने एक बार सुचित किया था इसके बारे में आर्टिकल 22 के तद भारत के मुख्य नयायधिश से परामर्ष के बाद राश्टपती एक नयायधिश का ट्रांसपर एक हाई कोट से दूसरे हाई कोट कर सकता है लेकिन ट्रांसपर करने की ताकत कार्य पालिका के पास नहीं है मुख्य नयायधिश से परामर्ष के बाद ही ट्रांस्पर पर वेतन के अत्रिक तैसे भत्ते का अगदार जो संसट डिसाइड करे 1977 में उच्चतम न्यायले ने विवस्ता दी कि न्यायधिश का ट्रांस्पर केवल अपुवाद सोरूप लोग कल्यान को ध्यान में रख कर किया जाएगा न की दंड के सोरूप मतलब आप इसलिए ट्रांस्पर नहीं कर रहे हैं कि उसने आपके फेवर में डिजन नहीं लिया फिर उच्च न्यायले की वही शक्तिया जैसे की सुप्रीम कोट की थी नहीं कि आउमानना संससदस्य राजविधान मंडल सदस्य के निर्वाचन संबंदी विवाद नागरी के मूल अधिकारों का प्रवर्तन सविधान की व्याक्या के संबंद में अधिनस्त नहीं से ट्रांस्पर मामले अपिलियद जो न्यायादले है ये जो भी डिस्ट्रीक अधिनस्त न्याले के मामले वो यहाँ पहुचेंगे फिर उसके बाद हम कह सकते अभी लेक न्यायले के रूप में कुछ न्याले को किसी मामले के संबंद में दिये गए अपने स्वयम के आदेश अत्वा निर्नय की समिक्षा करने की और उसमें सुधार करने की शक्ती होती है मैं बता देता हो मानलो पहला निर्नय तीन जजो की बेंच ने लिया था तो आप रिक्वेश कर सकते है कि महोदय पाँच जजों की बेंच में हमारे निर्णय को तुना जाए, तो फिर से अपील की जा सकती है, फिर है सबॉडिनेट कोट, जिसे गएंगे डिस्ट्रिक कोट, भाग छे आर्टिकल 233 से 237 उच्च नयाले क्या धीन होगा, और इसके लिए पूरी तरह से राज्य की विधान वहां, राज्य अधिनियम के द्वारा, इसलिए याद रखना हर एक विधान सबाने अपने अपने यहां पर कॉम्पिटिटिव एक्जाम के नियम बनाए हैं, जिला नयाधिश की नियुक्ति और पदोनती राज्य पाल द्वारा, राज्य के उच्च नयाले के मुख्य नय नयाले हैं, जा राष्ट पती कुछ भी सला मश्वरा नहीं करते हैं, जिला नयाधिश के रूप में नियुक्ति होने के लिए कम से कम सात वर्ष किसी नयाले में अधिवक्ता रहो, किसी भी नयाले में, केंद्र अत्वा राज्य के दिन लाप के पद पर ना हो, उच्च नय नयाले दिवानी मामलों के लिए वही जज, मुनसिप नयाधिश, फिर वही अगर फोशदारी मामला है तो उसके लिए वो कहलाता है, नयाई धंडा धिकारी, सरचना और शेत्र अधिकार हर राज्य के अलग लग है, इसलिए कोई यूनिक या एक जैसी चीजे नहीं रहेग तो यह है नयाई पालिका, अब आते एक छोटा सा सिलेबस हैं, लेकिन सवालों का बहुत बड़ा केंद्र है, लोकल बॉडिज, इस्थानिय निकाए, हमारे देश में इस्थानिय निकाए, दो अक्टूबर 1959 में राजस्थान के नागोर चिले में पहली पंचायत बन गई थी, लेकिन वह constitutional नहीं थी, constitutional उसे बनाया गया गया, 73 और 74 constitutional amendment, तो भाग नव, पंचायतें, तिहत्तरवा सविधान, तंशोधन, उन्निस्तो बानवे, ज्यारवी अनुशुची, कितने विश्य हैं, और ये नव ए हैं, नगर पाली काएं, चोतरवा सविधान, संशोधन, बारवी अनुशुची, और विश्य कितने, अब समझना फिर से यहां, जो सविधान में 29 विश्य हैं, वो सारे विश्य किसी भी राज्य ने, पंचायतों को नहीं दिये हैं, क्योंकि विश्य को डिकलियर संसद ने कर दिया, लेकिन ये छूट दे दी, कि आप राज्य तय करेगा, कि किसी पंचायत को कितने विश्य मिलेंगे, उसी प्रकार से नगर निगम की भी छूट किसको मिल गई, राज्यों को मैं फिर रिपिट कर रहा हूँ, हमारा 73 और 4 तर एक मॉडल कानून है, पर वह एज इट इस हर राज्य में लागू हो जरूरी है, यहां तक कि कई राज्यों में उन्होंने अपने अनुसार चीजे रखी है, सबसे बड़ा उधारन कुछ राज्यों ने पंचायत चुनाओं में क्राइटेरिया बना दिया कि स्कूल एजूकेशन होना चाहिए, पर क्या मूल में था, तो राज्यों को छूट है, वो कर सकते हैं, कुछ राज्यों ने OBC को रिजर्वेशन दिया, क्या मूल में हैं, अधिकतर जगह पर महिलाओं को रिजर्वेशन है वो भी 50% तक, लेकिन मूल में 50 का वर्ड है नहीं, मूल में हैं एक तीहाई का, तो ये जो विशय है, एक तरीके से आप ये समझिएगा कि मॉडल बना के दे दिया, और राज्यों से का कि तुम अपने अनुरूप अब इसको लागू करवाओ, तो राज्यों में यह अपने अनुसार है तो हो सकता है, मध्यप्रदेश में थोड़ी सी चीज, राजस्तान से अलग हो, UP में चीज मध्य प्रदेश से पूरी अलग मिल जाए, यहा तक कि नाम भी अलग है, काई सारी जगा सरपँच कहते हैं, कुछ चगा मुखिया कहते हैं, कुछ जगा चोधरी कहते हैं, कुछ जगा प्रधान कह देते हैं, तो लो अलग अलग नाम अपने अनुसा पर रहेंगे, बस इतनी बात याद रखना कि एक तरीके का मॉडल है, हमारे देश में पंचायते कितने लेयर की हैं, सबसे निचली ग्राम पंचायत, सबसे टॉप की जिला पंचायत और मध्य की जन्पद, ब्लॉक तो नहीं मैंने सुना, जन्पद, ब्लॉक मतलब तुम्हारा तैसिल जैसा ले लू फिर, बट ये जो मध्य का हैं, उन राज्यों को छूट दी गई हैं, जिनकी जन्संक्या बीस लाक से कम हैं, उनके यहां केवल कितनी लेयर रहेगी, दो, एक तो ग्राम और एक जिला पंचाय, अब हम वीडियो के उस पड़ाओ में आ चुके हैं, कि अब अगले पांचवे और छटवे सवाल आपके सामने में रख सकता, और थोड़ा पेशन्स रखेगा, अभी शुरुवात हुई है, निश्ची थी, मतलब आप कहेंगे कि सर शुरुवात का कहरें आप, लगबग 6-7 गंटे से चल रहा है, तो कोई बाद नहीं, तोड़ा ओर धेरे रखें, क्योंकि कम्प्लीट 15-16 गंटे की क्लास है, आपकी स्क्रीन पर, पाचवा सवा, ये रहा, निम्नलिकित में से कोन संसद के सयुक्त अधिवेशन की अध्यक्ष्टा करते हैं, राष्टपती, उपराष्टपती, राज्यसभाका, उपसभापती, उपरोक्त में से कोई नहीं, वो अमोंग दे फॉलॉइंग प्रेसिडेश, ओवर दे ज्वाइन सेशन ऑप पार्लियामेंट, ज्वाइन सेशन की अध्यक्ष्टा कोन करेगा, इसी के साथ छटवा सवाल भी मैं दे देता हूँ, से पद प्राप्त कर सकता है। कि इमपोर्टेंस ओप लोकल गवर्मेंट का सबसे बड़ा इमपोर्टेंस है डी सेंट्रलाइजेशन अभी तक जो शक्ति केंद्र से राज्य के पास तक या वो राज्य से पंचायतों को गई और पंचायत मतलब आम नागरी को पहुच गई। तो सबसे बड़ा लाभ है, decentralization, जिस देश में decentralization होता है, वहाँ ताना शाही के पनपने की संभावनाएं, कम होती है, तो लोकतंत्र की निव, लोकतंत्र की पाठशाला, पाठशाला इसलिए, क्योंकि जो लोग सरपंच के चुनाओं में आते, फिर वह विधान सभा के चुनाओं में, ऐसा देश में एक एक एक्जामपल, महराश्ट के मुख्यमंत्री, उलाहिम सिंह यादव भी रहे हैं, पर मुझे जितना मतलब उधारन याद है, कि महराश्ट के जो मुख्यमंत्री, जिनका देहान्त हो गया, विलासराव देश मुख्यमंत्री रहें, में जाग रूखता, इस्थानिय शाषन द्वाराट, जो लोकल सब्जेक्ट है, उसका बेटर तरीके से मेनेजमेंट, राजनितिक शिक्षन का श्रेष्ट सादन, शाष्किय कार्यों में जनता का सयोग, और शाषन में जनता के अंतिम व्यक्ती की भागेदारी को भी सुनिश्शित करना, 73 सविदान संचोधन की बड़ी विशेष्टा हैं, भाग नव, पंचायतों में 73 सविदान संचोधन में 11 अनुसूची और विशे 29, थी टायर पंचायत, घ्राम पंचायत, पंचायत समीती और जिलाप परिशन, 20 लाग से कम जन संच्यावले राज्यों को बीच की एकायी की छूट, घ्राम सभा के गठन का प्राउधान, उनी जगह पर घ्राम सभा बनेगी, जहां न्यून तम वयस का आबादी 200, मतलब घ्राम सभा में मिनीमम 200 लोग तो होने चाहिए, क्या ग्राम सभा के सदस्य चुने जाते हैं, केवल इकलोती सभा जया प्रत्यक्ष लोकतंत्र है, डाइरेक्ट देमोक्रेसी है, विधान सभा, लोकसभा, इंडाइरेक्ट देमोक्रेसी है, दो बार बेठक 15 दिन, दो बार मतलब एक साल में, बैठक से पहले नोटीस देना होगा और उसका अध्यक्ष कोई ओर नहीं सरपंच रहेगा अठरा वर्ष की आयू का मतदाता पंजी कृत हरेक ग्राम सबा का सदस्य होगा बैठक बुलाने का अधिकार ग्राम प्रधान मतलब पंचायत के मुखिया के पास SCST के सीटों के लिए रिजर्वेशन आबादी के अकॉडिंग SCST के लिए रिजर्वेशन में ऊं-third रिजर्वेशन महिलाओं का पंचायत के अध्यक्ष पद के संदर्व में SCST तुदा महिलाओं के लिए एक तीहाई आरक्षन अनिवार मतलब सरपंच का पद भी कई बार डिसाइडर होता है कि इस बार सरपंच में कोई SC या ST का महिला या पुरुशी बन सकता है OBC वर्ग के लिए आरक्षन प्रदान नहीं किया है पर राज्य पर छोड़ा है तुम देना चाहो तो दे सकते है राज्य विधान मंदल कानून बनाकर OBC रिजरवेशन लागू कर सकता है अधिक्तम कार्यकाल पांच वर्च का यहां एक नई चीज मान लेते हैं कि देड़ साल के बाद या दो साल के बाद पंचायत को बर्खास कर दिया नए चुनाव हुए है तो नए चुनाव क्या अगले पांच साल तक के लिए रहेंगे जितना पद बचा है उतने के लिए बाकी ऐसा विधान सभा और लोक सभा में नहीं है जब नए चुनाव होते तो फिर से पांच साल काम शुरू करते है राज्य कानून बनाकरून आधारों की व्यवस्ता कर सकता है जिनके आधार पर किसी पंचायत को समय से पहले भंग किय जा सकता है पांच वर्ष की अउधी की समाप्ती से पहले चुनावने जरूरी है यदि किसी पंचायत को समय से पुर्व भंग कर दिया जाता है तो छे महिने के अंदर चुनाव करवाने जरूरी है भंग किये जाने के बाद उस पंचायत का निरधारित कारेकाल पूरा होने में अगर 6 महीने से कम की अउधी बचिये तो फिर इंत्रिम इलेक्षन नहीं करेंगे, अंत्रिम रूप से चुनाव करवाए जाने पर उस पंचायत का कारेकाल 5 वर्ष नहीं, बल्कि उतना जितना समय 5 वर्ष की अउधी में 6 था, अयोग्यता से संबंदित प्रावधान, रा राज्य वित्त आयोग, केंद्र वित्त आयोग किनके पैसों का बटवारा करता है, और राज्य वित्त आयोग राज्य और पंचायत या लोकल बॉडिस का, हर पांच साल में कई राज्यों ने तो राज्य वित्त आयोग बनाये भी नहीं है साहिधन से, पंचायती राज्य संस नगर पाली का नगर निगम और नगर निगम नगर पंचायत भी कह सकते हैं हम शुरुवात में ऐसी जगह जो ना तो शुद्ध रूप से शहर हैं ना शुद्ध रूप से गाव हैं। तो जनरली कह देते हैं नगर पाली का पर अगर वो बहुत बड़ा शहर है तो उसको कहते हैं नगर निगम नगरी निकायों को सवेधानिक दर्जा भाग नव ए नगर पाली का ये बार्वियनु सुची अठरा विशय यहां पर त्री स्तरिय हैं नगर पंचायत नगर शेत्र को किसमे बाटा जाएगा वाड में और इन वाड से डाइरेक निर्वाचन द्वारा प्रतिनिधी नगर निकाय के लिए चुने जाएंगे यहां मैं एक बात बता दू कि यहां पर भी हर एक शहर में अलग अलग प्रावधान है जो दिल्ली में हो जरूरी नहीं कि ब बढ़ा हो गया तो यहां पर मंत्री पदवाली बातचित है पर वो मंत्री ना होकर एक समीती बनाई जाती और काम सोपा जाता है शहर में शिक्षा का काम शहर में साफ सपाई का काम शहर में पेजल किया पूर्ती यह काम करवाये जा सकते कमीटीज के द्वारा राज्य जिला नियोजन कमीटी ब्लॉक और फिर ग्रामीन इस्तर शहरों में अगर बात करें तो ब्लॉक लेवल और फिर नगर के वाड़ उन्निस सो सतावन को बलवन्त राय महता ने ग्रामीन विकास के लिए त्री स्तरिये पंचायती राज संस्तानों की स्थापना का सुझाओ दिय था उस समय दो अक्टूबर 1959 को त्री टायर बनाई गई थी राजस्तान के नागोर जिले में अशोक मेहता की कमीटी ने पुना पंचायत संस्ताओं के स्थापना की बात कही थी अलम सिंग्वी कमीटी ने सबसे पहले पंचायती राज संस्तानों को मतलब सवेधानिक दर्जा देने की सिपारिश सिंग्वी महोदय ने वाकिस में कमीटिया बहुत है 1989 में राजियू गांधी के कार्यकाल में पंचायती राज संस्तानों के लिए 64 वा सविदान संचोधन आया जरूर था लेकिन वो राज्यसभा में पारित नहीं हो पाया 1990 में चवत्तर वा पुना आया लेकिन वो पारित मतलब इसमें भी बहुत लंबी लड़ाई रही है पर सरकारिया आयोग पी के थुंगन कमीटी हरलाल सिंख खर्रा कमीटी वाक्विजीवी के राव 2010 क्या पूच रहा है वो नहीं तुम शब्दों पर क्यू नहीं ध्यान देते हो 33% सीटे महिलाओ क्या रक्षित रखी गई ये तो है न पंचायती राज संस्तान संसादनों के नियंत्रन के लिए राज्य अपने अपने वित्टायो करेगा पंचायती राज के निर्वाचित कार्य करता अपने पद पर कार्य करने के लिए योग्य ठैराये जाएंगे यदि उनकी दो से अधिक ये फिर से है लेकिन 73 में ये हरेक राज्य ने अपने अनुरूप बनाया है मैंने आपको बताया तीहत्तर में मोटी मोटी बाते जरूर है पर उसे हरेक राज्य ने अपने अनुरूप बदला है तो कई राज्यों ने ऐसा प्रावदान किया है मतलब ये बड़ा अदुबुध है हमारे देश में कि जिनके दो से ज्यादा पुत्र हैं वे सर्पंच नहीं बन सकते हैं प्रधान मंत्री बन सकते हैं जो दस्वी पास नहीं है वे सर्पंच नहीं बन सकते हैं पर वो प्रधान मंत्री बन सकते हैं इसमें आपने लिए तो बच्चे माने जाते हैं, उन पे पूरा अधिकार होता है, अनाद बच्चा कोई जब अधिकार होता है, यदि पंचायती राज निकायो का राज्य सरकवार्दर अधिक्रमन विक्ठन कर दिया जाये, तो छे महीने के अधि में चुनाव होगा। 2011, भारत में महानगर योजना कमीटी हैं, हिंदी वालों को उने तो फिर अंगरी जी पराते हैं, आ गया हैं, हिंदी में हैं, अंग्रेजी में नहीं हैं, महानगर योजना कमीटी, भारतिय सविदान के प्राउधानों के अंतरगत गठित होती हैं, उस महानगरिय शेत्र के विकास योजना का प्रारूप तयार करती हैं, उस महानगरिय शेत्र में सरकार की योजनाओं के लिए तो राज्य सरकारों को कहा जाएगा, वे लोग सरकार की योजनाओं को लागू, भई वो तो केंद्र सरकार राज्य सरकारों को कहेगी, इनको थोड़ी कहने वाली है, फिर 2012, सवाल बहुत है इसमें भी, अब मैं देखो हिंदी है, अंग्रेजी है कि निन आंसर आ जाएगा, एक बार पढ़ लेते हैं, 25 वर्श वाली कोई बातचीत, पंचायत के समय पुरुभंग होने के बाद, पुनर गठित पंचायत के वल उतने ही समय के लिए, एक पंचायत रिकॉंस्चिड आप्टर, प्री मेच्वर डिसोलुशन कंटिनी ओनली फॉर दे रिमेंडर पिरेड, आंसर आएगा केवल और केवल, 2015, ध्यान से समझो, यह सवाल कंसेप्चुल सवाल होते हैं, और यह सवाल वो विद्यारती नहीं हल कर पाते हैं, जो केवल फैक्ट के बलबूते बैठ गए, अब एलिमनेशन के आदट डालो, पहला डी सेंट्रलाइजेशन तीन होगा की नहीं, मतलब एक आप्शन तो पहले हटा कर सुक्की प्राप्ति करें, फिर जन भागेदारी है या नहीं इसका मकसद, गैरेंटेड, मतलब एक तो होना ही चाहिए, फिर आते हैं, क्या इससे राजनेतिक जवाब देहिता बढ़ी हैं, कोई लेना देना ने, भई पॉलिटिकल जवाब देहिता तो उसकी अंतकरन की इच्छा है, कि वो अपनी जवाब देहिता सही तरीके से निर्वन करना चाहता है कि नहीं, तो दूसरा तो, और जैसे ही यहटा, या वित्तिय संगरन, क्या सरकार पंचायत इसले बना रही थी कि पैसा ज्यादा कलेक्ट होगा, आंसर आना चाहिए था केवल और केवल, आप्शन सी, पहला और तीसरा, फिर भी और सवाल है, शब्द पर गोर किया करो, सबसे बेश्ट हो सकता है, दो दो हो, A, आंसर, B, B, Bombay, C, और D, लोक, तांत्रिक, विकेंद्री, करण, मुझे एक बात बताओ, ध्यान से गोर से सुनो, इस्थानिय सोशासन में नगर निगम नहीं आया क्या, क्या वहाँ प्रत्यक्ष लोक, तंत्र है क्या, तुम शब्दों पर तो गोर करो, केवल एक ही सर्वोत्तम बात, जब इस्थानिय वर्ड कहा, तो आपको दोनों ध्यान रखना है, पंचायत भी, और नगर, निगम, मुंसी, पाल्टीज भी, वहाँ प्रत्यक्ष लोक, तंत्र, अगर कहता कि ग्राम पंचायत बेष्ट है क्यों, क्योंकि प्रत्यक्ष लोक, तंत्र, पंचायत भी नहीं, क्योंकि पंचायत में भी तो तीन टायर है नहीं, केवल ग्राम पंचायत में है, क्या जो बीच की पंचायत है उसमें है, क्या जिला पंचायत उसमें है, कुछ नहीं, पर सभी में एक चीज तो क्वामन है और वो है, क्या है, डी सेंट्रलाइजेशन, तो प्लीज आंसर पर ध्यान दें, खतम हो गए, अरे घब्राहों नहीं, अरे ऐसे कैसे होगा, नहीं, फाइनल है, अभी कहां पर आ गए, इस्थानिय निकाय से आगे, ठीक है, वही यह मतलब, फाइनल है, अरे यही है इंडेक्स, सवेधानिक गेर सवेधानिक से, हाँ, सवेधानिक आयोग आ गए ना, कुछ नहीं, अब तो बड़े सुक्की बात मुझे अंदर से अनर्जी आ रही है, नहीं बड़े साधारन नहीं है, कंटिन्यू 18 गंटों का प्लानिंग लेकर चलना, आपको ल अभी पता चल जाएगा, दे दिये कहां लेकर, वर 271, नहीं आखरी की खाली भी हो सकती है, है है, पूरी बड़े, तो ठीक है, कोई बात नहीं, पर ज्यादा फेक्ट हैं और चीजों को समझना है, पहला है, कॉंस्टिटूशनल और नॉन कॉंस्टिटूशनल कमीशन्स, अ नहीं कहेंगे, जिनका जिक्र सवीदा, अभी तक हमने बहुत कुछ देख लिया, 269A, 269A, बताएं, ठीक है, कोन होता है अध्यक्ष, केंद्र का, फाइनेंस मिनिस्ट, इधर ध्यान दे, 280, फाइनेंस कमीशन, एक प्लस, राष्ट्रपती बनाएगा, ये दो अभी तक हमने देखे जो कॉंस्टिटूशनल बॉडी के रूप में थे, फिर और कोई ऐसा जो अभी तक खतम हुआ हो, नहीं आएं, आएए सबसे पहले देखते फिर UPSC को ही, UPSC जिसे आप जानना चाहते हैं, क्या इसके सदस्य फिक राष्ट्रा से लेकर 323 तक भाग लोग सेवा आयोग के स्थापना की दिशा में सबसे पहला आया था चार्टर एक्ट, पर वो डाइरेक नहीं, रियल में 1919 का कानून, जिसने ये तए किया कि अब UPSC का गठन और कब बनी UPSC, 315 के तहत केंद्र राज्य प्लस सयुक्त आयोग, सयुक्त आयोग हैं, यदि दो राज्य या उससे ज्यादा राज्य तयार हो जाएं, कि हम लोग आपस में एक ही कमीशन से सारी भड़तिया करवाएंगे, तो ये सयुक्त आयोग, दो या दोस्य अधिक राज्यों के लिए सयुक्त आयोग के गठन संसप के द्वारा, पर उनके लिए राज्यों ने रिक्वेस्ट करनी होगी, UPSC को सवेधानिक धरजाक क्यों, ताकि बिना किसी दबाओ के योग्य अधिकारियों की भड़ति, इमेजिन करो UPSC Constitutional Body नहीं होती, तो आज इंटर्यू बोर्ड में थोड़े बहुत मेसेज जाते हैं, पहले बहुत चले जाते फिर, इसका मतलब फिर तो बहुत सारे लोग रिष्टेदारों की भरतिया करवा सकते थे, प्रशाष्णिक तंत्र के माध्यम से भारत में नीतियों के प्रभावी क्रियानवयन के माध्यम से विकास बेटर हो सकता है, UPSC में एक अध्यक्ष और अन्य सदस्य, अन्य मतलब कितने नहीं पता, प्रतेक लोग सेवा आयोग के सदस्यों में यथा संबव, आधे ऐसे व्यक्ति होंगे, जो भारत सरकार या राज्य सरकार में 10 वर्ष तक administrative पदप्राप्त किये होंगे, मतलब आधे लोग at least IS या IPS या कोई भी जॉप से आये होंगे, UPSC में जो अध्यक्ष है 6 साल और 65 वर्ष की आयो, State PCS में वही 6 वर्ष या 62 वर्ष की आयो, UPSC वाले राष्टपती को त्याक पत्र दे सकता है अध्यक्ष उधर राज्यपाल को, UPSC के सदस्यों को राष्टपती द्वारा कदाचार के आधार पर पद से हटाया जा सकता है, लेकिन कदाचार की जाच, तो प्रिम कोट की सिपारिश के बाद ही मतलब सुरक्षा है या नहीं, मतलब आप यह नहीं कोगे कि राष्टपती के प्रसात परिंथ, राष्टपती को जब हटाना है तो पहले किसकी सला, जाचा जाएगा पहले, राज लोक सेवा आयोग और सयुक्त लोक सेवा आयोग के सदस्यों के कदाचार की जाच भी सुप्रिम कोट के दुआरा, यहां थोड़ा कठीन, यह याद रखना चाहिए आपने, क्योंकि राज्य सुनते ही आवाज आ जाएगी हाई कोट, तो यह कन्फ्यूजिंग वाला, दिवालिया, शारिक अक्षंता, लाभ का पत्तो बिना सुप्रिम कोट की जाच के भी हटाया जा सकता है, और सविधान में आयोग के लिए कोई नियून्तम सदस्य संक्या वर्नित नहीं है, आयोग के सदस्यों की सेवा शर्ते सदस्यों की संक्या आदी का निर्धारन करने की शक्ती राष्टपती को केंद्र में, और राज्यपाल को राज्य में, सिविल सेवाय और सिविल पदो की नियूक्ती के तरीके से संबंदित मामलों पर UPSC से विचार विमर्ज भी किया ज आयोग की सला केंद्र के लिए बाद्ध्यकारी नहीं है किन्तु केंद्र सरकार को संसद में बताना पड़ेगा कि आयोग की सिपारिश क्यू स्विकार नहीं कि संग लोग सेव आयोग एक वार्शिक रिपोर्ट राष्टबती को देता है राष्टबती इस रिपोर्ट को सामने रखता है इस रिपोर्ट में पूरा डिटेल में वर्णन होता है कितने लोगों की भड़ती हुई किन मीडियम के लोगों की भड़ती हुई किन विशय के लोगों की भड़ती हुई सब फिर आते हैं दूसरा इलेक्षन कमीशन भाग 15 आर्टीकल इस्थापना और इसलिए 25 जन्वरी को क्या सेलिब्रेट करते हैं नेशनल वोटर डे नियुक्ति राष्टपती के द्वारा राष्टपती सारे चुनाओ केवल एक को छोड़ कर इस्थानिय निकाय के चुनाओ के लिए राज्य चुनाओ आयोग हैं बाकी तो सारे चुनाओ इनी को करने हैं और मतदाता सुची भी तयार करना सविधान में सपष्ट नहीं है सरचना लेकिन वर्तमान में कितने लोग हैं पहले तो एक ही व्यक्ति निर्वाचन आयोग था मतलब एक कमीशन एक ही व्यक्ति ने बना दिया हो जिसमें एक कहलाएगा मुख्य निर्वाचन आयोग तो और बाकी दो कहलाएंगे निर्वाचन आयोग लेकिन तीनों की सेलरी में कोई अंतर आयोग बहुमत की आधार पर निर्वाचन लेता है तीनों की सदस्यो की स्तती शक्तिया सब सेम हैं कार्यकाल सविधान में निर्दारित नहीं लेकिन संसद ने कानून बना कर कह दिया है या तो छे साल या 65 वडश वेतन भारत की संचित निधी से और इसे constitutional body क्यों बनाया गया थाकि निश्पक्ष चुनाव लोक्तंत्र की अनिवार ये शर्ट है 1989 के लोकसभा के आम निर्वाचन से पहले राष्टपती ने पहली बार दो चुनाव आयुक्तों की निउक्ति की और चुनाव के बाद नई सरकार ने 1993 में कॉंग्रेस सरकार ने दो चुनाव आयुक्तों के पद का स्रजन किया जो की वर्तमान तक जारी है नई सरकार ने खतम कर दिया था मतलब 1993 से फाइनली हमारे देश में इलेक्षन कमीशन कितने मेंबर का हैं नव नियुक्त दो सदस्यों को भी मुख्य निर्वाचन आयुक के समानी अधिकारोर इस्तति नव नियुक्त दो मतलब एक तो थाई है दो और मतभेत की स्तति में न सुप्रिम कोट के किसी जज को आधार सिद्ध कदाचार्याक्षमता और वी स्पेशल मेजोरिटी तो बहुत बड़ा प्रोसेज हैं भारत में पहले चीप इलेक्षन कमीशन वर्तमान में हैं बदल गए हैं वर्तमान में सुशिल जंद्रा गए हैं राजीव कुमार अरे अभी दो या तीन सप्ता पहले करंट अफेर में हुआ था फिर आते हैं राष्टी अनुसुचित आयोग राष्टी अनुसुचित जंजाती आयोग अब समझना पहले तो ये कोई आयोग नहीं था पहले एक अथोरिटी या एक व्यक्ती को अधिकार्त जिसको कहते थे प्राधिकारी फिर सविदान संशोधन किया गया और उसे एक नाम दिया गया कमीशन पिर सविदान संशोधन किया गया और दो कमीशन बनाए गये SC कमीशन और ST कमीशन और अब सविदान संचोधन करके OBC कमीशन भी आ गया मतलब पहले था प्राधीकारी फिर बना कमीशन और आज बन गए अब उसके तीन कमीशन अगर किसी भी व्यक्ति को OBC सर्टिपिकेट बनाने में दिक्कत आ रही हैं तो मैं बता दू कि OBC आप जो कमी सर्टिपिकेट बना के दे देते हैं आपको एक या दो राउंड लगाने होंगे लेकिन जल्दी काम हो जाता है अगर आपके पास पुराना है और रिन्यू करने में दिक्कत आ रही हैं तो आप उन्हें सूचित करिए क्योंकि वो बैठे ही आपकी मदद के लिए हैं तो अर्टिकल 338 राष्टी अनुसुचित जाती जन्जाती आयोग कब बनाया गया पहले कोन था प्राधीकारी अथोरिटी थी एक फिर 65 रू कॉंस्टिूशनल अमेंड मेंड मेंड ने का कि नि अब अथोरिटी नहीं रहे गया बकायदा एक कमीशन होगा फिर 89 वा कॉंस्टि 338 के तहद और ST 338 A के तहद ये 338 के तहद ST कमीशन और 338 के तहद SC कमीशन 338 B के तहद वो 102 वा तो तीन कॉंस्टिूशनल अमेंड मेंड मेंड में 65 और 102 65 में क्या हुआ अथोरिटी की जगह हमने कहा कि एक कमीशन बनेगा 89 में हमने कहा 2 कमीशन बनेगे और 102 में कहा कि 3 कमीशन क्या OBC कमीशन पहले नहीं था वो इस्टेट्यूटरी था लेकिन अब वो सवेधानिक हो गया एक अद्यक्ष होगा और तीन पूर्ण कालिक सदस्योते जिसमें एक महिला का होना कमपल सरी है राष्टबती के द्वारा नियुक्ती सेवा शर्ते कार्यकार का निर्धारन की शक्ती भी राष्टबती को और कार्यकाल तीन वर्ट सलहकारी प्रवृत्ती की बात्चीत है पर पुनह अगर उनकी सलह नहीं मानी तो पारल्या मेंड में क्लियारिटी देनी पड़ेगी कि आपने उनकी सलह क्यों नहीं मानी SCST के कल्यान और उनकी अधिकारों की सरक्षन के लिए SCST सवेदानिक सरक्षन से संबंदित मुद्धों का निरिक्षन करना उनके क्रियानवयन की समिक्षा SCST के हितों का आतिक्रमन करने वाले मामलों की सुनवाई किसी व्यक्ति को अपने समक्ष उपस्तित होने के लिए समन जारी करना समन जारी करने की ताकत का मतलब हुआ कि एक तरीके से अर्धन न्याईक केंद्र अत्वार राज्य सरकार की SCST को प्रभावित करने वाले सारे निर्णयों को आयोक से परामर्ष किया जाएगा सरकार आयोक की सिपारिश मानने के लिए बाद्धे तो नहीं है किन्तु परामर्ष जरूरी है करतव्य के निर्वन संबन में आयोक हर सार राष्टपती को रिपोर्ट पेश करेगा पर अभी एक रिपोर्ट आये कि पिछले तीन साल से SCST कोई सक्रिय रूप से काम नहीं कर रहा है रिपोर्ट को राष्टपती संसत के दोनों सदनों के सामने रखाएगा यदि आयोक की रिपोर्ट का संबन किसी राज्य सरकार से है तो उपर्यूक्त कारे राज्यपाल के द्वारा राज्य विधान मंडल के संदर में किये जाएंगे मतलब स्टी मान लेते कि मध्यप्रदेश समुदाय से जुड़ावा मामला था तो फिर राज्यपाल की साहता से वहां की विधान सबा में भी ये रिपोर्ट रखवाई जाएगे और उसपर चर्चा वहां की विधान सबा भी करेगे फिर है OBC कमिशन 102 सविधान संचोधन के माध्यम से इसको सविधानिक दर्जा मिला बंतो 93 में गया था मंत्राले केंद्रिय सामाजिक और अधिकारित मंत्राले और सामाजिक और शेक्षनिक दृष्टी से पिछडा वर्ग पाँच मिंबर एक अध्यक्ष एकुपाद ध्यक्ष तीन सदस्य न्यूक्ति राष्ट बती लगबग सारी बातें सेम हैं सवेधानिक दर्जा मिलने के क्या फाइदे होंगे अब सिविल न्याले के जैसी पावर OBC से जुड़े मामले सीधे हैं संसत के पटल पर निर्वाचित सरकार दोरा आयोग के मांग की उपेक्षा करना कठिन और OBC के कल्यान का मार्ग प्रशस्त तो जिन लोगों को OBC का तकलीप आ रहा है वो यहां भी डाइरेक्ट दर्जी दर्ज कर सकते हैं फिर भाश्याई अब देखो इसमें क्या नाम लिखा है ऐसा पहले कहा था SCST विशेश अधिकारी फिर उसमें कमीशन बना कब 65 सविधान संशोधन के बाद 2 बने 89, 3 बने 102 सात्वा सविधान संशोधन 1956 भाग 17 आर्टीकल 350B राष्टपती के द्वारा किन के लिए हैं शब्द पर गौर करेंगे भाशाई अल्प संक्यक दोनों चीज अलग है अल्प संक्यक होना अलग चीज है और लिंग्विस्टिक माइनुरिटी जोना अलग चीज है फिर है फाइनेंस कमीशन 280 के तहत पांच वर्ष के लिए पांच वर्ष की अउधी से पहले ही बनाया जाता है पंद्रवे में N.K. सिंग जिनका पूरा नाम नन किशोर सिंग एक और चार नियुक्ति केंद्रो राज्य के बीच करो का बटवारा अनुदान के लिए पंद्रवा हाँ फाइनेंस कमीशन है न अरे वो तो खतम हो गया दुनिया खतम सिपारिश की प्रक्रती सलाकारी आयोग अपनी रिपोर्ट राष्टपती को देगा राष्टपती वही सारे काम करवाएगा पहले वित्तायोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी नए वित्तायोक के अध्यक्ष के बारे में अभी घोशना पर होगी अब जल्द ही क्योंकि अब हो गया टाइम पिरेड 2025 से नई शुरुवात होगी तो अभी से ही उनको नियूक्त करना शुरू करना पड़ेगा केंद्र सरकार ने 2017 में पंद्रवी वित्तायोक के गठन को मंजूरी दी एनके सिंग पंद्रवी वित्तायोक के अध्यक्ष हैं 2025 तक रहेगा चौदवी वित्तायोक की सिपारिशे 2020 तक के लिए वेद थी पंद्रवितायों का कारेकालेक अप्रेल 2020-31 मार्थ 2025 तक रहेगा अब आते हैं Non-Constitutional Commissions ऐसे Commission जिनको सविधान में जगतों नहीं मिली लेकिन एक कानून के माध्यम से वो बने है पहला है Human Rights Commission इसका जो भी चेर्मेन होता है वो सुप्रीम कोट का रिटायर जज होगा 10 दिसंबर 1948 इसले 10 दिसंबर को विश्व मानव अधिकार दिवस सयुक्त राष्ट महा सबाने मानव अधिकार के सार्व भूम घोषना की व्यक्तिगत गरिमा ये हैं मानव अधिकार इस्त्री पुरुष, समान्ता, सामाजीक, आर्थिक, राजनितिक, सम्ता तता स्वतंत्रता जैसे अधिकार भारत ने 1948 में यूमन राइट से संबंदित सयुक्त राष्ट के चार्टर पर साइन कर दिया था किन्तु मानव अधिकार के संबंद में संस्तागत प्रयाज भारत ने कब शुरू किये मतलब साइन कर दिया कहां कि ठीक है देख लेंगे हम लोग पर शुरूआत हुई 1993 में मानव अधिकार सरक्षन अधिनियम, केंद्रो और राज्यस्तर पर मानव अधिकार आयोग की स्थापना इनका मेन काम होता है हमारे देश में पुलिस के माध्यम से किसी भी मनुष्य के मानव अधिकारों का उलंगन दूसरा जितनी जेले हैं उन सभी जेलों को देखते रहना कि कही वहां मानव अधिकारों का हनन तो नहीं हो रहा है उच्छी स्तरिय समीती प्रधान मंत्री लोकसभा अध्यक्ष राज्यसभा का सभापती संसत के दोनों सद्नों के मुख्य विपक्षी नेता और केंद्रिय ग्रह मंत्रिये सब मिलेकर एक कमीटी बनाएंगे और फिर एक कमीटी तय करेगी राष्टिय मानवधिकार पांच सद्से निका है जिसमें अध्यक्ष और चार मिंबर अध्यक्ष सुप्रिम कोट का रिटायर मुख्य या अन्यन्याधिश एक हाई कोट का मुख्य न्याधिश अत्वा अन्यन्याधिश भी रहता है तीन सदस्य ऐसे होंगे जिने मानव अधिकार के संबन में जानकारी हैं व्यवारी कनुभव हैं और उसमें एक महिला सदस्य पदेन सदस्य कोन-कोन रहेंगे इसके अंदर राष्टी अल्प संक्यक आयोक का अध्यक्ष अनुसुचित जाती आयोक का अध्यक्ष अनुसुचि महिला आयोग पदेन सदस्य का मतलब हुआ कि ये जो भी बनेंगे वो इसके सदस्य बन जाते हैं और आप टाइम पिरेट देखो तीन साल ये थोड़ा याद रखना इकलोता है सत्तर साल तो बहुत बुड़ापा आ गया हाँ नहीं बट पैसट के बाद भी कन्फ्यूजन बढ़ते रह सकते तो याद रखना है कि सत्तर अभी तक हमने देखे जितने भी थे बासट और पैसट तो ये अलग हैं थोड़ा याद रखेंगे कार्यकाल समापती के बाद केंद्र हतवार राज्यससरकार के धिन कोई भी पद धारन वो ऐसे क्या धारन करें आप सत्तर साल हो गए फिर कोई पद दे रहे हो आयोक दौरौ अपनी प्रक्रिया सोयम decided. आयोग प्रती वर्ष अपने दाईतुओं के निर्वन और सिपारिश के संबन में राष्टबती को रिपोर्ट देगा. राष्टबती दौर आयोग की रिपोर्ट को संसत के दोनों सदनों में रखा जाएगा. ये हैं C.V.C. क्या करते हैं केंद्रिय सतर्क्ता आयोग? एक हाथ खड़ा करके बताएं. हाँ. C.V.I. पर भी नज़र. फिर लोकपाल या लोका युक्तोर C.V.C. में अंतर क्या है? और यहां जाच कमीशन जैसा हैं लगबग वैसा इन्वेस्टिगेशन हैं मेंली काम करेगा करप्शन के मामलो पर. बनाया गया 1964 के संथानम अध्यक्ष्टा वाली भ्रष्टाचार निरोधक कमीटी की सिपारिश्पर. प्रारंब में सरकार के आदेश द्वारा इस्थापित केंद्रिय सतक्ता अधिनियम 2003 के माध्यम से उसको कौन सा पद मिल गया? इस टेट्यू टरी एक केंद्रिय सतक्ता अधिक्ष्टा और दो अन्य राष्ट पती द्वारा प्रधान मंत्री के अध्यक्ष्टा वाली तीन समीत सदस्यों की समीती की सिपारिश के आधार पर पद दिया जाएगा. प्रधान मंत्री, ग्रहक्र मंत्री और लोग सभा के विपक्ष का नेता ये तीनों लोग टै करते की कोन सीवी सी का सदस्य बनेगा. अध्यक्ष और सदस्यों का कारेकाल चार वर्षिया, पैसट वर्ष की आयू. अध्यक्ष और से पुनर नियुक्ती के पात्र किंतु कारेकाल समाप्ती के बाद केंद्रत्वा राज्य सरकार के अधिन कोई भी लाप का पद नहीं. सीवी सी किसी भी मंत्रा लें, और विभाग के अधीन नहीं हैं. पूरी तरह से आटोनॉमस बौडी तो नहीं कहेंगे, क्योंकि सवेधानिक नहीं हैं, पर स्वतंत्र निकाय हैं, जो केवल संसत के प्रती उत्तरदाई. शब्द पर ध्यान देना, आटोनॉमस बौडी का मतलब होता है, कि उनके सारे के सारे शक्ति और अधिकार सवेधान ने वड़नित कर दिये. स्वतंत्र का मतलब होता है, कि वह कानून के तहत काम करेगी. सिवी सी सलाकारी है, कोई नयाईक अधिकारनी आयोक को, न तो किसी अपरादी को धंडेने की शक्ति है, न भ्रस्टाचार के आरोप के विरुद्ध कोई मामला दर्ज करने की, कोई जाच इजन्सिस की खुद की नहीं है. CBI या सरकारी कार्याले के CVO के माध्यम से जाच करवाती हैं और रिपोर्ट पेश करती है, फिर है लोकपाल और लोकायोक्त, लोकायोक्त अधिनियम दो हजार तेरा, दो हजार ग्यारा में अनना हजार एक आंदोलन, उसके बाद, इस स्टेट्यूटरी बॉडी है, विधी मंत्री कुमार स्टेन ने दी थी, लोकपाल और लोकायोक, लोकपाल केंद्र में लोकायोक, राज्य में सबसे पहले LM सिंग्वी जी ने किया था, पहले प्रशाचनिक सुदार आयोक द्वारा इस प्रकार के संस्ता की सिपारिश पहली की गई थी, 68 में, सोचो 68 में पहली बार विधेयक आया था, फिर दूसरी प्रशाचनिक कमिशन ने भी कहा, लोकपाल विधेयक के प्रस्ताव पर सिपारिश देने के लिए प्रनम मुगर्ची के अध्यक्षता में मंत्रियों का एक समुग अठित फिर फाइनली तय हुआ, 2013 में सिविल सोसाइटी द्वा व्यापक जन अंदुलन के प्रभाव से लोकपाल विल संसद में पारित और 16 जन्वरी 2014 से अधी नियमित, एक अध्यक्ष ओर सुप्रिम कोट के रिटायर मुख्य नयाधिश या अन्य नयाधिश, अध्यक्ष के पद पर ऐसे वेक्ठी को नियूक्त किया जा सकता है, जिसे आध्यक्ष दस्यों का कार्यकाल फिर से पाच वर्ष या सतर वर्ष क्योंकि वैसा ही है मानव, Human Rights Commission के जैसा, अध्यक्ष दस्यों की नियूक्ती राश्ट्रबती द्वारा प्रदान मंत्री के अध्यक्षिता में गठीत, चैन समीति की सिपारिश के आधार पर, चैन समीति म जीने कोन है भई, लोकपाल के अध्यक्ष, लोकवा में विपक्ष का नेता, सबसे बड़े विपक्षी दल का नेता, भारत का मुख्य नायाधिश और एक विधी विशेशत, लोकपाल के अध्यक्ष और सदस्यों को हटाने के लिए ये थोड़ा सा शक्तिशाली है, तो सदस् अपने हस्ताक्षर वाली याचिका किसको सोपेंगे और राष्टबती से याचिका को सुप्रीम कोट के संग्यान में लाएंगे और सुप्रीम कोट इस मामले की जाज करेगा आरोप सही पाया तो राष्टबती के लिखित आदेश से उन्हें हपद से कैसा है यह यूपी असी वाला जो सुरक्षा दी गई है कि डाइरेक राष्टबती नहीं हटाएगा पहले सुप्रीम कोट जाज करेगा बस यहाँ यूपी असी से ज्यादा सुरक्षा किस मामले में है तो लोगों की सिफारिश वो भी लिखित आएगी तो ही तो यूपी असी से ज्यादा पावरफ नहीं है ठीक है ठीक है ठीक है लोगपाल का शेत्र अधिकार और शक्तिया लोगपाल के शेत्र अधिकार में सबसे बड़ी बात है कि कोन आता है प्रधान मंत्री मंत्री संसत सदस्य ए बी सीडी अधिकार ये बी सीडी समझ गया ना ए ग्रेट के बी ग्रेट के सी ग्रेट क और केंद्र सरकार के अधिकारी भी लोकपाल का प्रधान मंत्री पर शेत्र अधिकार केवल भ्रस्ताचार के उन आरोप तक सीमित रहेगा जो अंतर राष्टिय संबंद, सुरक्षा, लोक व्यवस्ता, परमानूर्जा और अंतरिक से जुड़े हुए क्योंकि इस मामले में व लोक सेवक अपनी आश्रितों की कुल संपत्ती को भी है, पर क्या ऐसा कर दिया सभी लोगों ने, अभी तक किसी भी डियम ने, या IPS ने, पबलिक सर्वंट ने पूरी तरह से सब चीजे डिकलियर नहीं की, CBI की जाज करने उसे निर्देश देने का अधिकार हैं और लोगपाल को एक सिविल न्याले के समान शक्तियाद दी गई है, तो लोगपाल बड़ा मजबूत बनाया जरूर गया भारत में, लेकिन कई जगह पर उसकी शक्तियों को वैसी सुरक्षा नहीं दी, जैसे कि हमारे देश में चुनाव आयोग C.A.G. के पास है, कही न कही राष्टपती और सुप्रीम कोट के माध्यम से उसे शक्ति प्रदान करने की कोशिश की गई है, फिर आता है C.I.C. केंद्रिय सूचना आयोग, क्यों बनाया गया ये? RTI Act 2005, यदि कोई वैक्ती को आपने Right to Information की अप्लीकेशन दी, लेकिन उसने नहीं सुनी, तो आप पहले राज्य सूचना आयोग को सूचित करेंगे, फिर भी नहीं सुनी, तो फिर केंद्रिय। Banking Ombudsman अलग है, RBI नियुक्त करता है, भारत में वो 16 है हभी तक, और वह बैंकों से जुड़ेवे मामलों के लिए शिकायत सुनता है, पर ये लोगपाल बहुत अलग है, ये 2013 में बना, और वो 2006 में ही बन चुका था. अभी चल रहा है, वो तो देखो भे, One Nation, One Ration Card आ गया, One Nation, One Tax आ गया, चल रहा है, लेकिन अभी banking लोगपाल अलग है पूरा, और RBI के द्वारा नियुक्त किया जाता है, वो शिकायते कौन सी लेता है, किसी बैंक ने आपके सिक्के नहीं लिए, नोट नहीं लिए, चेक को अगेर कारण से रद्द कर दिया, कोई शिकायत आपको करनी है, तो आप उसकी शिकायत बैंकिंग उम्ब्यूस्मेन के पास कर सकते हैं, हर राज्य के राजधानी में एक उम्ब्यूस्मेन रखा गया है, पर वो अलग है, ये तो 2013 बहुत बड़ा, अन्ना अजारे का अंदो सेम हैं, दोनों जगह हिंदी में भी नाम वही है, बैंकिंग लोगपाल, और यहां पर भी लोगपाल, तो वो बैंकिंग वाला पूरा बैंकिंग लोगपाल ही है, पर दोनों मिलकर काम नहीं करते, अब आते हैं, राज सेंटर इंफॉर्मेशन कमीशन, र्टी एक दोजार पांच केताद बनाया गया, नोडल एजंसी स्टार लगाना, डिपार्टमेंट और पर्सनल ट्रेनिंग, यह तोड़ा याद नहीं आएगा, एक मुख्य सूचना आयुक्त और अधिक्तम दस सूचना आयुक्त, मतलब कुल कितने, ग्यारा लोग, राष्टबती के द्वारा प्रधान मंत्री के अध्यक्ष्टा वाली तीन सदस्य समीती की सिपारिश पर, प्रधान मंत्री, लोकसवा में विपक्ष का नेता और मनोनित केंद्रिय मंत्री तीनों तय करेंगे कि यह कोन लोग रहेंगे, पांच वर्ष्या, किन्तु सूचना का अधिकार अधिनियम 2019, आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के कार्यकाल केंद्र सरकार द्वारा डिसाइड, आयोग के अध्यक्ष और सदस्य अधिपी आयोग में पुनर नियुक्ती के पात्र नहीं, आयोग का मुख्यकार र्टी एक 2005 के दत लोगों द्वारा मांगी गई सूचना को तए सीमा क के भीतर उपलब्द करवाना, हटा दिया है पैसट वर्ष, अब हटा, अब टाइम नहीं है तो कभी भी अटा सकता, हाँ भी आलोच ठीक है, मुझे याद आया, ये संशोधन जब आया था, तो बहुत किरिकरी हुई थी सरकार की, कि सरकार उन संस्ताओं को कमजोर कर रही हैं, जो सरकार के लिए तकलीब दायक हो रहे हैं, तो पहले था कि पांच साल का कार्यकाल निश्चित था, लेकिन अब इनका कार्यकाल एक साल के बाद भी हटा सकते हैं, अब रियल में राष्ट पती के प्रसात परियंत वाली बात आ जाएगा, बिलकुल, आयो का मुक्याद्य अउद्देश है शाचन और प्रशाचन के मामलों में पारदर्शिता निश्पक्षता का समावेश, CBI, CBI मंत्राले कोन सा है CBI का, रक्षा मंत्राले अद्बूट है, वही कार्मिक वाला यहां पर आएगा, आपचारिक शुरुवाद दिल्ली विशेश पुलिस इस्थापना अधिनियम 1946, भारत सरकार के विबिन विभागों में भ्रश्टाचार के आरोब की जाच के लिए पहले सोचा गया, 1963 में घंबीर अपरात की जाच की शक्ती दे दी गई, और CBI कार्मिक पेंशन लोग शिकायत मंत्राले के कार्मिक विभाग के अंतर गजिश्टार लगाना, मंत्राले पूचले तो कई लोग ग्रह मंत्राले पर आ जाएंगे, जबकि उनका मिनिस्ट्री है, कार्मिक पेंशन पेंशन लोग शिकायत मंत्राले, नीती आयोग, वैसे नीती वण, नेशनल इंस्टिटूशन ट्रांस्फॉर्मिंग इंडिया कमीशन, कब बना, 1 जन्वरी 2015, किसकी जग बना, प्लानिंग कमीशन, अध्यक्ष कोन, उपाध्यक्ष प्रधान मंत्री द्वारा नियुक्त व फिर संचालन परिशत, सभी राज्यों के मुख्य मंत्री, केंद्र शाशित प्रदेशों के उप राज्यपाल, पदेन सदस्यता, प्रधान मंत्री द्वारा नामित, केंद्रिय मंत्री परिशत के अधिक्तम, चार लोग, क्या डिफ्रेंस हैं, योजना आयोग और नीती आय में मुख्य रूप से, पहले योजना आयोग केंद्र सरकार को सलह ये भी देता था, कि किस राज्य को किसी योजना के लिए कितना पैसा दिया जाए, लेकिन अब नीती आयोग पूरी तरह से केवल और केवल सलह देता है, कि तुम्हें ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, लेकिन पैसो के मामले में कोई बातचीत, उसका कारण रहा क्यूंकि माना जाता है कि केंद्रो राज्य के भी जगडे का लंबे समय तक कारण रहा है, शेत्रिय परिशदे बनाई गे मुख्य कारेकारी अधिकारी विशेश आमंत्रित लोग रहेंगे, नीती आयोग के दो हब है, हब मतलब उसके दो मुख्य रूप से गुरूप है, टीम इंडिया हब जो केंद्रो राज्य के बीच कोडिनेशन करता है, नौलेज एड इनोवेशन, इसी को कहते हैं नीती आयोग का थिंक टैंग मतलब ऐसी टंकी जहां केवल सोचा जाता है, नीती आयोग के उद्देश सहकारी संगवात को बढ़ावा देना, कॉपरेटिव फैडरलिजम, रन नितिक दृष्टिकों दिर्गकालिक नीतियों के लिए फ्रेमवर्क, इंटर गवर्मेंटल, इंटर डिपार्टमेंटल कॉडिनेशन, डेवलप्मेंट की चीजों को बे फिर है भारतिय विधी आयोग, क्या ये हर पाच साल में बनता है, इसका गठन जब जरुवत पड़ती है, तभी है, कानून संबंधी विशेव पर महतुपुर्न सुझाव देने के लिए, समय समय पर, न तो कॉंस्टिटूशनल, न ही कोई स्टेट्यूरी बॉडी है, पर न्याय मंत्रालय के अंतरगत, भारत के पहले विधी आयोग का गठन, 1834 में यही वो महोदय है, मैकाले, फिर अध्यक्ष्टा में ततकालीन वाईसराय थे उस समय बेंटिक, 1834, obviously 1833 में पहले भारत के गवर्नर जन्रल, स्टंत्र भारत के पहले विधी आयोग का गठन, 1935 में भारत के पहले अटोर्नी जन्रल M.C. सितल वाड के अध्यक्ष्टा में और 20 स्वा विधी आयोग जो अभी तक बना, बल्बीर सिंग चौवा, क्या इनका 5 साल का कोई कारप्रियड होता है, कुछ भी नहीं, ये जब जब लगे तब बनाए जाते, क्या करते हैं ये सरकार को कानूनी सलह देते हैं, फिर है पहला प्रशाशनिक सुधार आयोग, UPSC में मेंस लिखने से पहले इन दोनों को हलका पुलका पढ़के जाना, क्यूंकि खास करके GS4 में, GS2 में, जब भी गवर्नें से जुड़ेवे सवालों में सजेशन मांगे जाते हैं, आपको इनी के सजेशन लिखने होते हैं, ये प्रशाशन को भारतिय करन करने की सिपार लिखे देते हैं, अभी तक कितने बन चुके हैं? दो, मुरारजी देशाई के अध्यक्ष्टा में, बाद में मुरारजी देशाई अध्यक्ष बन गए, मतलब स्वारी, मंत्री बन गए तो के हनुमनत याको इसका अध्यक्ष्ट, पहले प्रशाचनिक सुदार आयोग ने अपनी दो रिपोर्ट दी थी, 66 में और 70 में, दूसरा प्रशाचनिक सुदार आयोग 2005 में, करनाटक के भूत पुर्व मुक्यमंत्री विरप्पा मोईली की अध्यक्ष्टा में, 2009 में आयोग ने भारतिय शाचन प्रशाचन प्रनाली के सुदार में कितनी रिपोर्टे दी किनों नहीं कहा था, कि भारत में जो आयस वर्ग हैं, वो चयन के बाद अपने आपको गोरी या मोटी चमडी का समझ बैठता है, इसलिए उसे भारतिय करन करने के लिए उसकी परिक्षा में बदलाव की जरुवत है, इने की रिकमेंडेशन पर एथिक्स नाम का पेपर 21 का हमला और उसमें भी दर्दनाक ये चीज थे, कि सब पता था भारतिय इन्वेस्टिगेशन अलग लग एजन्सियों को, लेकिन उनमें कॉडिनेशन अच्छा नहीं था, अकिल भारती स्तर पर आतंगवादी गतिविदियों की जाच करना और उन पर अंकुष लगाना, के अगर आपको लगता है कि आपका पैसा जान बूच कर आईडिया वाले एरटेल वाले काट रहे हैं, तो आप शिकायत दर्च कर सकते हैं, 90-97, कोन सा कानून? तेलिकॉम, लेगुरेट्री, अथोरिटी आप इंडिया, एक्ट 97, मुख्या लए, एक अध्यक्ष, मिनीमम दो अधिक्तम 6 मिंबर हो सकते हैं, और नियुक्ती कोन करेगा? केंद्र सरका, अध्यक्ष ऐसा वेक्ति होगा जिसे उच्चतम न्यायले का न इस सेक्टर का नॉलेज रहेगा, दूर संचार सेवाओ को रेगुलेट करेगा, कही पर भी मोनोपोली नाओ, इसी ने ही कदम उठाया था, एर्टेल के उस निर्नय का, जिसमें एर्टेल ने वादा किया था, कि अगर आप हमारी सिम लोगे, तो हम आपको फेस्बुक प्री में करवाएंगे, तब एक शब्द आया था, निूट्रिलिटी, नेट निूट्रिलिटी, जिसके तहत ये कहा गया है, कि कोई भी टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर कमपनी, ऐसे कारे नहीं कर सकती, कि कोई अपने सिम में सर्विसेज कुछ फ्री कराएगी, अगर सर्विस करना है, तो सारी करिए, थाकि कॉम्पीटिशन में किसी को ऐसे मदद ना मिले, सोचो फेस्बुक को अगर ऐसा मिल जाता सपोर्ट, तो कोई भी सोशल दूसरी साइट, क्या कॉम्पीटिशन कर पाती, क्योंकि एरटेल के साथ फ्री आ गया, बाकी के लिए तो आपको रिच जिसने पर्यावरन के मसलों के लिए एक विशेश अधालत बनाई है, छे महिनों के अंदर पर्यावरन के मामले पर यहां निड़ने होना तय है, राश्टी हरीत अधी करन्यम NGT X 2010 के तत, यहां का जो जज है, वो ग्रीन जज कहलाता है, जो वकील है, वो ग्रीन एड़ोके पूने कोलकता चिन नहीं, NGT 2010 के तत, अनिवार है कि NGT के पास आने वाले पर्यावरन संबंदी मुद्धों का निप्तारा छे महिनों में किया जाए, एक अध्यक्ष होगा, सब मतलब जज ही होते इसमें, पाँच साल सदस्य को पुनपत पर नियुक्ती नहीं, अध्यक् में कम से कम 10 और मेक्सिमम बीस पुर्नकालिक न्याइक सदस्य होने ही चाहिए, पहले इसके जो जज थे शायद पांदा थे, तो इसलिए उने ग्रीन जज की लबेक उपादी दी गई थी, मुझे पुरा नाम यदनी लेकिन सरनेम वही था उनका, केंद्रिय प्रदूशन न मानकों को डिसाइड करता है, जैसे इस समय भारत, छे स्टेंडर वाले प्रदूशनों के मानक चल रहे हैं, जैसे बी अस, भारत स्टेंडर भारत स्टेंडर वन आया, टू आया, थ्री आया, फोर आया, डायरेक्ली हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं, 1974 ध्यान से सुनना कानून जो था ये वाला था, जल प्रदूशन नियंतरन रोक्ताम अधीनियम, प्रक्रती सावधिक हैं, केंद्रिय पर्यावर्न मंत्राले के अंतरगत, यह जल प्रदूशन के अंतरगत भी कारवाई कर सकता हैं, वायू प्रदूशन के अंतरगत भी और पर्यावरन सुरक्षा अधिनियम के अंतरगद भी. पहला तो पूरी तरह से गलत हो गया, दोनों में कानून है, NGT पर्यावरन नयाय उपलब्द कराता है, उच्चतम नयायलय में मुकदमों का इससे भार कम हुआ है, अगर आपको याद आता हो, तो पहले, जितने भी सारवजनी कुए होते थे, उनमें क्लोरीन पाउडर डाला जाता था, वो क्लोरीन पाउडर पानी के छुद्धिकर, बहुत ही गंदा पानी लगता था, लेकिन पिया वही जाता था. ये हैं Air Quality Management Commission, ये विशेश रुप से किसके लिए बनाया गया, दिल्ली वाले शेत्र के लिए. 2020 में वायू प्रदूशन की स्तती में सुधार के लिए आयोक की स्तापना के साथ सुप्रीम कोट का आदेश जो था, उसको खतम करते हुए, ये बनाया गया जिसका नाम है Air Quality Management Commission. दिल्ली और उसके सीमावर्ती शेत्र में वायू की गुनवत्ता में सुधार करना, क्योंकि दिल्ली वायू प्रदूशन का बहुत बड़ा केंद्र है. एक अध्यक्ष 18 मेंबर दिल्ली, पंजाब, हरियाना, यूपी और राजस्तान के मेंबर रहेंगे, साथी इसमें इसरो, नीती आयोग, CPCB के सदस्य भी रहेंगे. अध्यक्ष का कारेकाल तीन वर्ष पुनर नियुक्ति के पात्र, म, M कुट्टी आयोग के पहले चेर्मेंण. सकतिया वायू प्रदूशन के लिए धिशा निर्देश, वायू प्रदूशन की शिकायत दर्च करना, वायू प्रदूशन को रेगुलेट करना, उद्योगों पर प्रतिबन लगाना और बहुत कुछ, आयोक का निर्ने बाध्यकारी और केवल, इसका मतलब आयोक को किसका दर्जालगबग, अधिक्तम पांच वर्ष का कारावास और एक करोड रुपए तक का जुर्माना, वायू प्रदूशन से संबंदित किसी भी मामले पर स्वता इंग्यान लेने की शक्ती भी ने दी गई है, तो ये थे सवेधानिक और गेर सवेधानिक आयोक, अब हम अपने पड़ाओं में आगे बढ़ रहे हैं, और आप देख सकते हैं, जितना भी यह रंग बदल रहा हैं, ये कवर हो चुका हैं, जितना मुझे लग रहा हैं, प्सिम हमने देख लिए हैं, तो मुझे अब लगता नहीं, इसमें कुछ करना है, एक चीज बस थोड़ी से सुप्रीम कोट के निड़ने, लेकिन मुझे लगता है कि बीच बीच में इतने निड़ने हमने लिए हैं सुप्रीम कोट के एक्जामपल के तोर पर वो सारे हो तो इसको अपन 365 के नाम से जो विडियो आएगा, उसी में सेपरेटली करंड़ भिर करा देंगे, बाकी प्रीवियस यह भी हो चुके है, तो अच्छी बात यह है कि आज ही यह विदाई हो जाएगी, प्रमुक सविधान संशोधन, सबसे पहला पहला सविधान संशोधन, ज इसने हमारे सविधान में जोडा नवी अनुसूची, कोन से विशय इसमें डाले गए, भूमी सुधार, किनके कार्यकाल में आई थी, जवालार नेहरू प्रधान मंत्री, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाथ, राष्ट बती, भूमी सुधार संबंधी सुधारों को लागू क करना, 2019 का सवाल बहुत इजी था, किस प्रधान मंत्री के कार्यकाल के दोरान भारत के सविधान में नवी अनुसूची जोडी गई थी, फिर आर्टिकल एजव था, जमीनदारी प्रधा के उन्मुलन को सवेधानिक मान्यता, मतलब कि जमीनदारों की जमीने चीनने पर हम उने कोई मुआउजा नहीं देंगे, 31B, नवी अनुसूची में शामिल कानून अत्वा सविधान संचोधन को किसी भी आधार पर नियाले में चुनोती नहीं दी जा सकती, किसी भी आधार पर, जब किसी में कहा गया था, 39B, याद है न, 14 और 19 को आप वाइलेट कर रहे हैं, तो ऐसा आप कोई उलंगन वाली बात नहीं रहेगी, नव्य अनुसुची में संसर्य दी किसी कानून या सविधान संचोधन को सविधान की नव्य अनुसुची का भाग घोशित कर ले, तो उस कानून को किसी भी आधार पर नियाले में चुनोती नहीं दी जा सकती, लेकिन वर्तमान व्यवस्ता के तहट दी जा सकती, पहले सविदान संचोधन को शंकरी प्रसाद बना भारत सरकार 1951 के तद सुप्रिम कोड ड्वारा सविधानी माज सुप्रिम कोड ने का अभई जो कर रहे हो सब तही है अन्य संचोधन 15-4 में बदलाव किया गया और वो FCST नहीं साथी साथ 16-4 भी जोड़ा गया तीसरा सविदान संचोधन फर्स्ट के बाद तीसरा इसले आ रहे हैं दूसरा गायब क्योंकि उतना हमारे लिए इंपोर्टेंट नहीं है हम उनी को देख रहे हैं जिसने थोड़ी बहुत दुनिया बदल दी 1954 में वही प्रधान मंत्रियों राष्ट्रबती खाध्य पदार्तों के संबन में केंद्र को शक्ती वास्तवीक रूप में 1954 में आवश्यक वस्तु अधिनियम भी आया था और जिसके तहत आवश्यक वस्तुओं को केंद्र सरकारेक लिस्ट में शामिल करती थी जिसको आवश्यक वस्तु डिक्लियर कर दिया जाए उसका कलेक्शन किया नहीं जा सकता मतलब उसको आप बड़ी मात्रा में जमा नहीं कर सकते क्रिशी कानून में जो तीन क्रिशी कानून थे उसमें एक क्रिशी कानून 1954 के आवश्चक वस्तू अधिनियम में संशोधन करता था जिसमें आलू या कुछ गेहू चावल जैसी चीजों को हटाने की बात हुई थी तो किसान कह रहे थे कि इससे जमाकोरी बढ़ सकती है आवश्चक खाद्यपदार्तों को राज्य सूची से निकाल कर कहां डाल दिया गया स्थंग सूची में दरसल आवश्चक खाद्यपदार्तों के पुर्ण नियंत्रन का अधिकार उस समय किसको था राज्यसरकारों को इससे आपात काली निस्तती में बड़ी जटिलता उत्प आपूर्ति वित्रन पर पूर्ण नियंत्रन की शक्ति प्रदान कर दी गई। पर कोई टाइम पिरेट था नहीं तो उनुने का कि अब राश्ट बती जो टाइम पिरेट बोल देगा वही अंतिम की रूप में आपको बताना होगा ने तो हम मान लेंगे कि आपकी सहमती है। विधेक को अनिश्चित काल के लिए अपने पास रोक कर रख लेते थे। समय सीमा ताइम बाउंडेशन सात्वा सविधान संशोधन वही प्रधान मंत्री राश्ट बती राज्जो का पुनर गठन। दूसरी अनुसूची में संशोधन चार प्रकार के जो राज्जो का वर्गी करन किया था। अब उसकी जगह केवल दो प्रकार की चीजे और दो से अधिक राज्जो के लिए एक ही हाई कोट ये भी सब किसमें हुआ हैं। सात्वे सविधान संशोधन। नववा सविधान संशोधन। वही प्रधान मंत्री राष्ट बती भारती अभू भागो के ये तोड़ा इसले याद रखना। एक्चुली 1969 का मामला था बांगलादेश का जो कुछ शेत्र था वो पाकिस्तान को दे दिया गया। तो किसी ने याचि का दायर कर दियो और सुप्रीम कोट से कहा कि क्या सरकार हमारा जमीन किसी को भी दे सकती हैं। और इसलिए जब बांगलादेश और भारत का पूरा सीमा विवाद हल हुआ तो इसे सविधान संशोधन के रूप में पेश किया गया, तो वा सविधान संशोधन जिसके तहद भारत और बांगलादेश के बीच के सीमा विवात पूरी तरह से समाप्त हुए, तो अनुमती लेनी ही पड़ेगी संसत की ये किसमे हुआ, नाहिन कॉंस्टूशनल अमेंड म इस सविधान संशोधन वरा पश्शिम बंगाल के बेरुबारी को पाकिस्तान को ट्रांस्फर करने का प्रावधान की आ गया, दरसल उनिसोचपन में भारत और पाकिस्तान के बीच एक समझोता हुआ था, जिसके तथ वेश बेंगौल के बेरुबारी केंद्र शाशित प्र और सविधान संशोधन का मतलब आप समझे की नहीं, दो तियाई, दोनों सदन मतलब जनता की अनुमती से, तो फिर से पहला है नव्यनु सुची, तीसरा अवश्यक वस्तू, पाचवा समय सीमा, सात्वा हाई कोट के बारे में प्रावधान और राज्य पुनर गठन, वो ज बगेड संसद की अनुमती सविधान संशोधन के आप अपने जमीन किसी दूसरे को नहीं दे सकते, फिर है ग्यारवा सविधान संशोधन वही प्रदान मंत्री राष्टबती, राष्टबती और उपराष्टबती के निर्वाचन में क्लियारिटी, राष्टबती के पढ़ार पढ़ चुनोती नहीं दी जा सकती कि उसका निर्वाचक मंदल पूरा नहीं है। प्राउधान उच्चनया लेके नियाधिश की रिटार्मेंट की आयू को 62 वर्ष, 60 की जगा 62 की आगया। मेरी हिसाब से इतना कोई इंपोर्टिन ने इसको हटा रहे हम। तो पहला, तीसरा आवश्यक वस्तु, पाँचवा समय स्थीमा। सात्वा दो चीजे हैं, राज्य का पुनर गठन और दो राज्यों के लिए खाई कोड भी हो सकता है। भूभाग को आप ऐसे ही नहीं दे सकते। और एक और एक ग्यारा, एक राश्टपती का खाली हो तब भी कोई दिक्कत ने और राश्टपती, उपराश्टपती का जो चुनाव हैं, उसके लिए अब एक इलेक्ट्रलर कॉलेज रहेगा। इसे याद रखने का तरीका मैं बता दे रहा हूँ, जैसे साथ फेमस शब्द हैं, तो यहाँ पर हमें राज्जो का पुनर गटन, हमारे राज्ज जो कई रंगों के हैं, उनका निर्मान किया गया। नव भुभाग जमीन देने का मतलब पाँच, जैसे जो नव भाग हैं, इसको हमारे यहाँ पर नव गरह नहीं हैं, तो नव गरह कही न कही चीजे जुड़ी हैं, तो इसको आप याद रखें कि हमारे देश का कोई भी भाग किसी को देना हैं, तो उसके लिए संसत को सविदान संशोधन का अधिनियम लाना पड़ेगा, एक और एक ज्यारा, एक राष्ट्रपती और एक उपराष्ट्रपती, पंद्रवा वाला नहीं याद रख रहे, फिर सत्रवा सविदान संशोधन, जवाला नेरो डॉक्टर सरोपली, राधा कृष्ण, नवी अनुसुची के दायरे का विस्तार, केरल और मद्रास राज्य हटाईये से भी, विस्तार अब नव्यनुसुची का कोई जगडा नहीं, अठ्रवा सविदान संशोधन, प्रधान मंत्री, इंद्रा गांधी, डॉक्टर सर्वपली, राधा कृष्ण, केंद्र शाशित प्रदेशों के शक्ती प्रदान की गई, मतलब हाई कोट भी, इलेक्षन से जुड़े मामलों पर बात्चित कर सकता, ये इंपोर्टेन है, कौन सा नंबर है ये, उन्नीस वा, तो ग्यारा के बाद सीधा, उन्नीस पर, इस समय निर्वाचन आयोग की कारे प्रणाली में कारे पाली का कास तक्षे बढ़ गयाता, तो डाउट होता था, कि निर्वाचन आयोग सही निर्नए लेरा है या नहीं 21-वा सविधान संचोधन, इंद्रा गांधी और जाकिर उसे, सिंधी भाशा को आठ्वियन उसुची में नहीं, इसले नहीं क्योंकि अभी तो चार भाशा है लेटेश में जो जोड़ी वही important है चोबिस्वा सविधान संशोधन इंपोर्टेन हैं, इंद्रा, गांधी और वीवी गिरी, संसद की सविधान संशोधन की शक्ती को न्याईक समिक्षा के दाइरे से जोकी खतम, फिर पच्चिस्वा सविधान संशोधन मूल अधीकारों पर DPSP ज्यादा इंपोर्टेन हैं, ये भी, मेरी साब से अगर हम बात करें तो अभी तक पहला, तीसरा, पाचवा, साथवा, नौवा, ज्यारवा, और उन्निस्वा क्या है? अब वह उच्च न्यालय को भी ताकत दे दी गए, फिर केश्वानन भारती मामले का हमने चर्चा कल की थी, पूरा वर्णन देखा था हमने कि क्या मामला था, फिर सुप्रिम कोट ने कहा कि सीमित तता उलंगन दोनों शब्दों में विद्यमान, सुश्मांतर, मतलब शक्त आपकी असीमित नहीं है, लेकिन आप कोई वाइलेशन नहीं कर सकते, चब्विस्वा सविधान संशोधन, देशी राज्यों के भूतपुर्व नरेश, हाँ ये इंपॉर्णे, प्रीवी पर्स, ये स्टार लगाएंगे, चब्विस्वा सविधान संशोधन, प्रीवी पर् जब राजाओं को साइन करने के लिए भेजा गया, तो उन्हें कुछ विशेश अधिकार दिये गए थे, और उन्हीं विशेश अधिकार के कारण उन्हें साइन की थी, पर 1971 में सच में हम गंतंत्र बने, क्योंकि सब देश के नागरी कब बिलकुल बराबरी में आ गया, और नरेशों को जो प्रीवी पर्स दिये गए थे, वो सब खतम कर दिये गए, 33 वा कॉंस्टिूशनल अमेंडमेंड, सांसद और विधायकों के त्याग पत्र को स्विकार करने के संबन में फीठा सीन अधिकारी को शक्ती दी गई, मतलब वो अपना जो स्तिपा हैं, वो आर्टिकल 101 और 190 में संचोधन, संसद और राज विधान मंडल के सदस्यों का त्याग पत्र, अध्यक्ष्या सभापती केवल तभी स्विकार कर सकता हैं, जब वो आश्वस्त हो, कि त्याग पत्र रियल में हैं, उन पर किसीने कोई दबाओ, एक्चुली उस समय माहोल थोड समर्थित लोग थे, वे लगातार अपना इस्थिपा दे रहे थे, तो मुरार जी देशाये का लग गुट में जाना शुरू कर चुके थे, तो इंद्रा गांदी ने कहा कि सभापती महोदा इस बात की ध्यान देंगे, कि कहीं किसी के दबाओं में आकर तो इस्थिपा नही दिया जा रहा है, सत्ता को बचाने का एक और प्रयास था, तो मैं कहूंगा कोई याद रखने की जरूवत नहीं है, 26 वा फिर से हैं, प्रीवी पर्स को खतम, 19 वा उच्च न्यायले को चुनावाले निर्ने लेने की ताकत, पहला भूमी सुदार, तीसरा अवश्यक पाच्वा समय सीमा, सात्वा, दो एक तो राज्यों का पुनरगठन और हाई कोड दो राज्यों के एक, नव ग्रह वाला अपनी जमीन देना है, सविधान संशोधन के माध्यम से ही, ग्यारा में दो, अगर राष्ट बती का निर्वाचन मंदल खाली है, तो भी कोई दिक्क नहीं होगी, और उपराष्ट बती का निर्वाचन मंदल, फिर उन्नीस, चुनाव वाला निर्ना है, और फिर 26, प्रीवी पर्स, ठीक हैं, फिर आते 35 और 36, इंद्रा गांधी, सिक्किम के हाँ, ये भी याद इंपोर्टेंट पॉइंट है, सिक्किम जो बनाता हमारे देश का हिस्सा, वो 35 सविधान संचोधन जिसके तहत सिक्किम को हमारे देश में जोडा गया था, 35 संचोधन के माध्यम से सिक्किम को सरक्षित राज्य का दर्जा प्रदान किया गया, और इसे तु दस्वी अनुसुची बनाई गई विशेश रुप से ऐसे राज्यों के लिए, लेकिन 35 संचोधन के माध्यम से सिक्किम को, 36 में क्या किया गया, यह सब रद किया और वापिस उसे एक सामान्य राज्य, तो बस इतना जरूर याद रखे, 35, 36 सिक्किम को जूडा गया, और कब का टाइम पिरेड है, तो 26 के बाद सीधा, 35 पर आएंगे हम लोग, फिर आते ह 38 सविदान, अब देखो, अगर तुम भूल भी गए, तो 42 सवा तो लगबग याद है न, तो उसके आसपास का ही कोई टाइम पिरेड रहेगा, 38 सविदान संचोधन आपात काल की घोशनात ता अध्यादेश को न्याइक समिक्षा के दाइरे से बकवास है अब तू, 49 वा न फिर 42 सवा तो पता ही है बहुत बड़ा, मिनी कॉंस्टिट्यूशन भी कह देते हैं, प्रिम्बल बदला, फंडामेंटल राइट्स, DPSP, फंडामेंटल ड्यूटीज, इसके अलावा भी बहुत कुछ किया, राष्ट्रपती उस समय कोन थे हैं, सविदान का अब तक का सबस सिंग आयोग की सिपारिश, उद्देशिका में धर्म निर्पेक्ष्टा की जग कहे तो पंत निर्पेक्ष्टा, तमाजवाद और अखंडता, भाग चार ए, भाग चार ए और 51 ए, दस मूल फंडामेंटल ड्यूटी, अब कितने हैं, ये भी हटा दिया गया, राष्ट्रप मंत्री परिशत की सला मानने के लिए बात दे हैं, अब एक बार तो पुनर विचार की बात कर सकते हैं, हाँ, शिक्षा, वन, वन्य जीव, सरक्षन, नाप तोल, न्याय प्रशाशन को राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया, प्रशाशनी की ये बड़ा इंपोर को खतम, लोकसभा कारेकाल खतम, DPSP, राच्टपती शाशन की अउधी, एक बार में छे माह से बढ़ा कर एक वर्ष, सांसद और राज्य विधान सभा के कोरम की, वो इतना जोडने की कोई जरुद नहीं, फिर आते हैं, 1980 में, 368 की संकरना, फिर आये 44, इन्होंने सुधार क जो जो गलतिया हुई थी, सबसे महत्वण था, लेकिन इसमें आंतरी क शान्ती की जगह पर वापित 6 साल के कार्यकाल को और वही पुनर विचार एक बार आप भेज सकते हैं, संपत्ती के अधिकार को मूल अधिकार के रूप से अटा कर आर्टिकल 300a में, 352 में आंतरी बड़ी को हटा कर सशस्त्र विद्रो, राष्टबती द्वारा कैबिनेट की लिखित सिपारिश के आधार पर ही आपात काल की घोषना, कैबिनेट की 356 के दत राष्टबती शाषन के तीन वर्ष की बातचित पूरी तरह से, साती यह प्रावदान किया गया कि राज्य में राष्टबती अधिक्तम एक वर्ष के लिए शाषन लगेगा, एक वर्ष की अउधी को विस्तार देने के लिए दो शर्ते आपको पूरी करनी पड़ेगे, किसी भी परिस्तिती में तीन वर्ष से ज्यादा राष्टबती शाषन नहीं रहे, 20 और 21 को छोड़ कर सभी खतम ह हो सकते हैं, लोकसभा राज्यसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष और इनके निर्नय संबंदी पूरी शक्तिया किसको दे दी गए, राष्टबती मंत्री परिशद्वरा दी गई सला को केवल एक बार रीकंसिडरेशन के लिए लवटा सकता है, फिर आए उन्चास्वा सविध सविधान संशोधन, राजीव गांधी और ज्यानी जेल से, छटी अनुसूची का विस्तार और इसमें किसको जोडा गया, थोड़ा इस्तार लगाना, कारण है कि अभी लद्दा की मांग उठ रही है, तो कभी-कभी UPSC गड़े मुर्दों में एकाच चिज इसमें से डाल स लगती है, वर्तमान में कितने राज्य हैं, असम मेघालय त्रिपूरा मिजोरम छटवी अनुसूची में, बावनवा सविधान संशोधन, दल बदल दसवी अनुसूची, और एक सटवा सविधान संशोधन, मतदान की आयू पहले किस साल थी तो अब, तो ये भी हैं, एक बार देखें, पहला याद हैं, तीसरा, अवश्यक वस्तु, समय सीमा, राज्यों का पुनरगटन और हाई कोट, अपनी भूमी देनिये तो अमेंडमेंड करिये, राष्ट बती के लिए खाली रहेगा तो कोई दिक्कत ने, उपराष्ट बती, हाई कोट को निर्वाचन की शक्ति, 26, प्रीवी पर्स हटाया गया, 26 के बाद सीधा आजाईए, 35 और 36, सिक्किम को जोडा गया, फिर 42, 44, 44 के बाद 52, 52 के बाद 61, 42 तो बहुत बड़ा, 44 भी बहुत बड़ा है, बाद 52 में, दल बडल, दस्वी, अनुसूची, और 61 में मतदाता की आयू, कोन सा हाथ, नहीं, त्रिपूरा वाला ठीक है, वो याद रख ले न, 65 वा सविदान संचोदा हमने पढ़ा था, पहले SCST का क्या था, अथोरिटी एक व्यक्ति होता था, आप क्या कहां, कमीशन, तो चंद्रशेकर मुक, प्रधान मंत्री और आर के वेंकर ट्रमन, राष्ट्रबती, अनुसूची, जाती, अनुसूची, जन्जाती, आयो का गठन, 338 में संचोदन कर अनुसूची, जाती, अनुसूची, जन्जाती, आयो का गठन, मूल सविधान में जाती और जन जाती हो के लिए कोन था विशेश अधिकारी फिर 69 वा सविधान 65 वाला फिर 69 दिल्ली को केंद्र शाशित प्रदेश का दर्जा ये भी इतना कोई खासनी चर्चा में रहेगा तो देखेंगे 239 AA और 239 AB फिर है 71 वा सविधान संशोधन कोंकनी मनी पूरी कोई जरुवत नहीं 73 और 24 एक बार श्वाट में वडश बताएं कितने विशें 29 विशें अनुसूची भाग 70 ठीक है नरसिम राव की सरकार शंकर दयाल शर्मा राष्टपती स्थानी निकाय के संदर में सविधानी व्यवस्ता फिर उसके बाद सततर्वा सविधान संशोधन इंपोर्टेन है ये भी प्रमोशन में भी रिजर्वेशन सततर्वा साथ साथ सब साथ साथ लेकिन नहीं रहेंगे कुछ जल्दी आगे निकल जाएंगे और कुछ पिछड जाएंगे इक्या सीवा सविधान संशोधन बेक लौक पदो में आरक्षन वो बता दिया था कि वो कोई दिक्कत नहीं जाएगे तो ये चल जाता है कोई दिक्कत नहीं 84 सीवा सविधान संशोधन लोकसभा राज्यसभा की सीटो का पुनर निर्धारन 2000 ये थोड़ा सा याद इसले रखेंगे क्यूंकि 26 नस्दी खयाब तो 84 सीवा सविधान संशोधन जन संक्या को सीमित करने के उपायों को प्रोचाहित करने के लिए फिर 86 सीवा तो फेमस है आर टी ए राइट टू एजूकेशन अटल भी आरी वाचपई डॉक्टर एपी जे अब्दुल कला फिर 21 ए भी आ गया 51 ए का ग्यारवा भी बन गया फिर है 89 वा सविधान संशोधन अब दोनों अलग हो गये स्ट का कमीशन अलग हो गया ये 338 और ये 338 अटल भी आरी वाचपई डॉक्टर एपी जे अब्दुल कला में स्ट के लिए अलग आयो का गठन वही सारे प्रावधान 91 वा कॉंस्टिशन आमेड में आखरी के दो सवाल अभी तक मैंने आपको तीन अलग लग सेग्मेंट में दो-दो सवाल पूछे है ये साथवा और आठवा सवाल है जो की शायद अब आप आप आंसर दे सके भारत में राज्यसभा का स्थित्वर निम्नलिकित में से भारतिय राजविवस्ता के किस स्वरूप को इंगित करता है लोकतांत्रिक स्वरूप, गनतांत्रिक स्वरूप, संसदिय स्वरूप, संगात्मक स्वरूप, डेमोक्रेटिक, रीपबलिक, पारलियामेंटरी, इस सवाल का जवाब पुना आपको वीडियो के अंत में मिलेगा और आखरी सवाल रिट जारी करने की हाई कोट और सुप्रीम कोट की शक्ती के संबन में निम्नलिखित कतनों में कोन सा सही है? Which of the following statement is correct regarding the power of High Court and Supreme Court to issue it? High Court की रिट जारी करने की शक्ती सुप्रीम कोट की तुलना में अधिक हैं High Court Supreme Court दोनों की रिट जारी करने की शक्ती समान है उप्रोक्त में से कोई नहीं इसका भी जवाब आपको वीडियो के अंत में मिलेगा तो यह आठो सवाल मैं चाहूंगा कि आठो सवाल के आंसर आप कमेंट्स कर सकते हैं और लास्ट में भी आप वीडियो के अंत में भी बता सकते हैं वीडियो को शेर लाइक तो करते ही चलना, पर मुझे जरूर बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा, बुरा, आउसत, बहुत अच्छा, सब आपकी सलाहे मेरे लिए बहुत महतुपुर्ण है, इमानदारी पूर्वक सला देना, ताकि मैं उसके आधार पर चीजों क को और बदल सकते, पंदरा प्रतिशत केंद्र में अधिक्तम लोकतभा के नंबर के मंत्री प्लस प्रधान मंत्री, राज्यों में भी वही है, पर अगर छोटे राज्य हैं, तो अधिक्तम बारा सदस्य मुख्य मंत्री सहित, मंत्री पदपाधारन कर सकते, दोनों अधिक्त नियून्तम चलेंगे उससे ज्यादा नहीं। अटल भ्यारी वाजपरी डॉक्टर एपीज अबदुलक्राम पर एक और चीछ जोड़ी थी इनोंने, जो दल बदल के तता योग्या है, वो मंत्री पद्वी धारन नहीं कर सकता। जो तूटने वाले में टू थर्ड की जगए वन थर्ड भी तूट जाए तो चल जाएगा, तिर उसके बाद वन थर्ड की जगए टू थर्ड वाला, उल्टा कर दिया मैंने, ठीक है, बानवा सविधान संचोधन, ये याद रखना है, ये आयाता 2003 में आखरी 22 भाशाओं में चार भाशाय जोड़ी गई थी, MBDS, मैतली, बोडो, डोंगरी, स्तंथाली, तो बाइस भाशाओं में ये चार जोड़ी गई, मतलब अठरा थी पहले, फिर बाइस भाशाय हो गई, ठीक हैं, तो ये आखरी हैं, जो इसके अभी समें संचोधन नहीं हुआ है, त्रियानवा सविधान संशोधन, 93, इसकुलो में रिजर्वेशन संबंदी, ये चल जाएगा उतना कोई नहीं, 97 वा, ये इंपॉर्टेन है, 2011 में, आर्टिकल 19 में संशोधन हुआ, इसके बाद 43, सहकारी समीतियों के संबंद में, और क्या जोड़ा गया इसमें, 9B, 9B, 9A किसमें हैं, मुंसिपाल्टी, तो 9B सहकारी समीतिया, आर्टिकल 19 के तद फंडामेंटल राइट्स बन चुका है, 43B के तद DPSP में डाला गया है, 99 वा खत्म कर दिया माननिय सुप्रीम कोट ने, राष्टियन याइक निवक्तियायोक के गठन का प्रावदा, फिर हैं, सववा, बांगला देश और भारत के सीमा संबंदी विवाद, सविदान संचोधन लाना जरूरी था, ऐसा पहले ही किसमें बोला गया, नववे सविदान संचोधन में, नरेंद्र मोधी, प्रधान मंत्री, प्रनम मुकर्जी, राष्ट्रबती, भारत बांगला देश के बीच, भूमी, सीमा, समझोते को लागू करने के लिए, तो याज उनके बीच में अब कोई जनरली जगडे नहीं रहें, नदी का थोड़ा बहुत विवाद है, जी अस्टी, 101 रूपए हमारे देश में वैसे भी चंदे के रूप में जाना जाता है, तो जी अस्टी आया, दो हजार सत्रा, एक जुलाई, दो हजार सत्रा, नरेंद्र मोधी और प्रनम मुकर्जी, जी अस्टी को लागू करना, सभी प्रकार के इंडाइरेक्ट टैक्सेस को खत्म करके लगभग, सभी प्रकार के, इन्पुट टैक्स क्रेडिट, जी अस्टी अपीलिय प्राधीकरन, जी अस्टी काउंसिल 279, एक था, 102 में OBC को रिजर्वेशन, 103 में दो लगाता रिजर्वेशन, रामनात कोविन जी ते अब राष्टबती, राष्ट्रिय पिछड़ा वर्ग आयोग को, कॉंस्टिट्यूशनल बॉडी बनाया गया, 338 बी एक अध्यक्ष उपाध्यक्ष सभी बाते हम देख चुके हैं, 103 EWS रामनात कोविन जी राष्टबती आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आरक्षन की व्यवस्ता, आर्टिकल 16 में भी बदलाओ, मैक्सीमम कितना रिजर्वेशन, केंद्रो राज्य में शिक्षा, शेत्र, सरकारी, नोक्रिया, चुनाओ, कल्यानकारी, योजनाओं में हर वर्ग की हिस्सेदारी सुनिशित करने के लिए, कोन है एकोनोमिकली बैकवर्ड, आठ लाक रुपए सालाना से कम, पारिवारी का है, जिनकी क्रिशी योग्य भूमी पाँच एकड से कम, आवास यगर एक हजार वर्ग फिट से कम, यह अब खतम कर दिया दो लोगों का जो था, आंगल भारतिये सदस्यों की लोकसभा में, जो मनोनयन की व्यवस्ता थी वह समाप्त हो गए, फिर हैं, एक सो पाचवा सविधान संशोधन, इस स्टेट को पुन दे दिया गया कि तुम ओबी सी की जनगन्ना करो और लिस्ट बनाओ, राज्य सरकारों को सामाजिक और शेक्षनिक दृष्टी से पिछडे वर्गों की स दूची तयार करने के लिए सशक्त कर दिया गया, ये था एक सो पाचवा सविधान संशोधन, संशोधन अधिरियम का संबंध 15, 16 और 338, 20 से हैं, संशोधन का प्रमुक कारण था एक सोधन नहीं, अभी सुप्रीम कोट का एक निरनाई भी था इसमें, मेरातन क्लास आप लो आने वाले समय में एक बेहतर तरीके की जानकारी मिल सके यदि आप 2024-2025 की प्लानिंग कर रहे हैं, 2024-2025 यदि आप एक प्रॉपर तरीके की गाइडलाइन, प्रॉपर तरीके से तयारी पूरा करना चाते हैं, तो आप जुड़ सकते हैं अनेकेडमी के साथ, सवाल ये है कि क तो ये सब्सक्रिप्शन वैसा सब्सक्रिप्शन नहीं है, जैसे बाकी प्लेटफॉर्म में, कोर्स आप जब पर्चेस करते हैं, तो आपको एक टीचर और एक कोर्स दे दिया जाता है, ये ऐसा अनेकेडमी सब्सक्रिप्शन है, जिसमें आपको किवल एक टाइम लिमिट बाउंडेड है, बाकी कोई बाउंडेशन नहीं है, आप अपने सब्सक्रिप्शन में सारे टीचर की क्लास देख सकते हैं, एक अही सब्सक्रिप्शन पर जितने क्लासे चल रही हो सब देख सकते हैं, जितने टेस्ट हो रहे हो सब दे सकते हैं, अलग से सब्सक्रिप्शन नहीं लेना, इसी में आपको material मिलेगा, इसमें आपके doubt clearing होंगे, इसी में आपको complete classes मिलेगी, multi educators मिलेगे, और सबसे बड़ी बात, आपको अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका, तो यदि आप तयारी की planning करें और online platform ढून रहे हैं, तो मैं आपको दावा कर सकता हू कि इस से best और कोई नहीं, पिछले दो वर्षों का अधबुत result आपके सामने है, स्क्रीन पर आप देख सकते 170 से ज्यादा topper 2020 में, और 197 topper 2021 में unacademy नी दिये, सबसे बहतरिन result, और इस समय unacademy ने एक बहतरिन चीज किये, जो खास करके उन विद्यारतियों के लिए जो गरी है, उन्हें लगता है कि वो, क्योंकि unacademy सबसे बड़ा platform है online में, जो सबसे ज्यादा free material उपलब्द कराता है, लेकिन कई बच्चों का कहना था कि हमें unacademy से classes चाहिए minimum price में, तो unacademy लेकर आया unacademy store, इसके माध्यम से आपको GS, CSET और current affair की classes बहुत minimum price में, ये recorded classes भी रह है कि ये module type है, module, module किसे कहते हैं, यदि आपने YouTube पर बहुत कुछ cover कर लिया, लेकिन आपको दो सबसे cover करने हैं, तो आप unacademy store के माध्यम से cover कर सकते हैं, पर अगर आप complete preparation चाहते हैं, complete preparation, तो आपके पास है plus और iconic, iconic क्या होता है, iconic में आपको एक mentor अलोट किया जाता है, जैस आपको एकेडमी देगी, और एक मैं, क्योंकि आपने MKLive refer code यूज किया है, तो हर महीने, दो बार मैं आप लोगों से meeting करूगा, और आपके personal doubt, जो भी guidance शाहिए, वो आपको देते रहूगा, तो iconic जो है, उसमें सारे plus benefit, one-to-one mentorship, discord नामक app पर doubt solving session होते हैं, पूरी तरह से library, आपको open library खास करके digital library और offline test भी इसमें उपलब्द कराई जाते हैं, अब an academy offline mode में भी आ चुका English medium में, वहाँ भी आपको offline के साथ ये पूरा online subscription plus वाला मिल जाता है, plus में सारी चीज़े मिलेगी, बस mentor नहीं मिलते हैं, बाकि आपको C-set, GS, current affair, question test, series, doubt solving, सारी चीज़े मिलते हैं, material भी आपको लेना नहीं है, सारा material, आपको free of course लिया जाता है, iconic में physical material मिल जाता है, plus में आपको पूरा digital material मिल जाता है, ताकि आप बेटर तरीके से तयारी कर सक MK-LiU हमारा refer code है, यह क्या होता है बई, तो हमारा यह refer code आपको instant 10% discount और सबसे best offer उपलब्द कराता है, साथी साथ MK-LiU में हम doubt clearing के माध्यम से आपको guidance उपलब्द कराते हैं, mock test आप हमारे वाले test देते रहोगे, personal mentorship हमारी तरप से मिलती हैं, और unacademy के वो सारे benefit, एक ही course मे pre-mains interview, सारी तयारिया आपको उपलब्द कराई जाती हैं, तो यह है unacademy online platform, भारत का सबसे best platform, अगर आप इस से better platform ढूण पाए तो मुझे comments करिएगा, बाकि आप लोग अपने मेरा थन class को पूरा देखिएगा, मेरा दावा है कि इस class के बाद, न के वल revision आपका better होगा, ब आप इंडियन जोगराफी में 10 में से 7-8 सवाल केवल इस class से ही attempt कर लें, प्रॉपर याद करेगा इसके material को, पीडियाप को हमने इसी class में नीचे link कर दिया है, तो सभी को без stop luck, continue देखते चलिए, मेरा दन class, धन्यवाद, तो अब हम आगे बढ़ चुके हैं और complete कर चुके हैं बहुत सारी चीजे, बस ज्यादा नहीं बचा हैं, थोड़ा सा ओर hard work, एक तो हम देख लेते हैं Supreme Court के महतुपुर्ण निर्णय, जैसे के हमने सविधान संशोदन देख लिए, Supreme Court के महतुपुर्ण निर्णयों के बाद हम कुछ सविधान के प्रमुक प्रावधान और आर्टिकल की बात करेंगे, current affair का 360 degree वाला जो हमारा class होगा, वो उसमें cover हो जाएगा, और previous year question practice साथ साथ हमने करते चले हैं, कुछ practice के सवाल भी मैंने दिये हैं, जिसके जवाब आपको last में पता चलेंगे वीडियों के, तो अब हम शुरुवात करने जा रहे हैं, सुप्रीम कोड के महत्वपुर्ण निर्ने, बस थोड़ा सा और पेशन्स रखिए, और जिस तरीके के लगातार आप लोग class देख रहे हैं, मुझे guarantee है कि बहुत जल्द ही, आप लोग इस class को जब दो से तीन बार revise कर लेंगे, तो UPS C के maximum सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे, कुछ important मामले हैं, जो वैसे भी याद होने चाहिए एक विध्यारती को, 10 से 12 मामले ही मैंने लिए हैं, शंकरी प्रसाद बनाम भारत सरकार 1951, ये मामला भारत सरकार के द्वारा पहला सविधान संशोधन जो 9 अनुसुची ज उठाया गया था और सवे आर्टिकल 13 जो था, जिसमें लिखा हुआ है कि कोई विधी या कानून सम्मूल अधिकारों का संशोधन नहीं कर सकती, तो क्या सविधान संशोधन के माध्यम से ये हो सकता या नहीं, इसके बारे में भी वर्णन किया गया है, संशत द्वारा मूल संशत द्वारा किया गया सविधान संशोधन आर्टिकल 13 की कानून की परिभाशा के दाइरे में नहीं आता, मतलब आर्टिकल 13 में जो लिखा हुआ है वो अलग चीज है, और सविधान संशोधन जो है वो अलग चीज है जिसमें मूल अधिकारों को संशोधित कर सकती, खिर्नखे नें ये के ले कर दिया कि कानून और विधी अलग चीज होती है और सविधान संशोधन एक अलग चीज है, मतलब आर्टिकल 13 एक अलग सरकल बनाता है और तीन स्वड़ सड़िक कर सकती है ये पहला मामला था शंकरी प्रसाद बनाम भारत संग के मामले फिर दूसरा सीधा केशवानन भारती बनाम केरल राज जाता है वैसे इसके पहले गोलकनात का एक मामला भी आता है जिसमें सुप्रिम कोट अपने पूरे सारे निर्नेयों से पलड जाती है और कहती है कि 13 और 368 स संसद को कहती है कि आप मूल अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकते वो है गोलकनात का मामला केशवानन भारती मामले में संसद सुप्रिम कोट सुविकार करते कि संसद संशोधन कर सकती है कुछ भी बदल सकती है लेकिन मूल धाचे में संशोधन नहीं कर सकती बटो मूल धा स्री पदंगला वारू बाजीगर बन गए वही बात है यहाँ पर कि भली वो हार जाते हैं उनको अपनी जो मट की जमीन है भूमिये वो नहीं मिलती लेकिन सुप्रीम कोट इस मामले के माध्यम से यह सपस्ट कर देती है कि संसत संशोधन कर सकती है लेकिन एक शब्द जोड देती है मूल धाचा मूल धाचे की संकल्पना बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेब इसके माध्यम से सामने बाते आने लग जाती है यद्यपी अनुछे 368 के तथ संसत की सविधान में संचोधन करने की शक्ती का दाईरा व्यापक है बहुत बड़ा है किन्तु वह सीमित नहीं है संसत ऐसा कोई संचोधन न संचोधन शब्द की व्याख्यापर निर्वर करेगा मतलब सुप्रीम कोट ने इस पस्त नहीं किया की मूल ड्हाचा क्या होगा लेकिन सुप्रीम कोट नेक लाइन बोली की संसत की संचोधन संशोधन की दाइरा क्या होगा वो मामले पड़ता है होगा मतलब आने वाले भविश्य में हम बताएंगे कि वो कर पाएगी या नहीं कर पाएगी देखो एक ऐसा निर्णय था जहाँ संशद को ताकत तो दे दी सुप्रीम कोट लेकिन एक शब्द जोड कर उसकी सारी ताकत छीन भी ले ली अनुचे 368 में प्रयुक्त शब्द सविधान के संचोधन के वास्तविक अर्थ को समझने के लिए सविधान के संपुर्न धाचे को देखना होगा यदि संशद के जरिये सविधान के किसी ऐसे प्रावधान को सीमीत या संचोधित करती है जिससे सविधान की मूल भावना नश्ट होती है तो वह असविधानिक होगा मेनका गांधी बनाम भारत संग 1978 1977 में मेनका गांधी का पास्पोर्ट सरकार दोरा बिना को उचित कारण बताए निलंबित कर दिया था सुप्रीम कोट ने क्या का मूल अधिकारों के महत्वकी व्याख्या की सुप्रीम कोट दोरा ततकाल प्रभाव से मेनका गांधी के पास्पोर्ट के निलंबन को वापिस लेने का आदेश दिया गया दिखो ये मामला बहुत इंपोर्टेंट था इस मामले में सुप्रीम कोट ने का कि जो मूल अधिकार है वो कोई भीक नहीं दी गई है बलकि मूल अधिकार बहुत ही महत्वकुर्ण एतियासिक रुप से संजोए गए हमारी विचार धाराओ को प्रतीत करते है सकते जिससे मूल अधिकारों पर थोड़ा सा भी बुरा प्रभाव पड़ता हो सुप्रीम कोट ने मूल अधिकारों की व्याक्या करते वे का कि मूल अधिकार इस देश की जनता दोरा प्राचीन काल से संजोए गए आधार भूत मुल्यों का प्रतिनी दित्व करते हैं और व्यक्ती की गरिमा का सरक्षन करते हैं मूल अधिकार राज्य को ऐसी दशाय बनाने के लिए परिकल्पित और बाध्य करते हैं जिसमें हर एक व्यक्ती अपने व्यक्तित्व का पूर्ण विकास कर सके मतलब राज्य ऐसा वातावरन बनाता है मूल अधिकार देकर जिससे कि हर व्यक्ति का विकास हो सके मूल अधिकार व्यक्तिगत स्वाधिन्ता पर इसके विभिन आयामों में अतिक्रमन न करने की राज्य पर नकरात्मक बाध्यता अधिरोपित करता है मूल अधिकार ये भी करद कहता है कि आप इस पर किसी भी प्रकार से प्रतिबंद नहीं लगाए अतार्किक रूप में बिना किसी कारण के अब बारी हैं आज आट प्रश्न जो हमने आप से पूछे थे उनके सही जवाब को जानने की यकीन मानिये आपको बहुत सारे सवालों की जवाब अच्रच में डाल देंगे कि सच में इसका अंसर ये था आट सवालों में जिस विद्यारती के साथ सवाल सही हुए है मेरे हिसाब से पॉलिटी में वो मास्टर है मतलब उसको पॉलिटी में अब और ज्यादा पढ़ने की जुरुवत ने सुपर मास्टर है जिनके चे सवाल सही हुए है वो बेस्ट है जिनके पांच सवाल सही हुए वो एवरेज से ज्यादा अच्छे है जिनके चार सवाल सही हुए वो एवरेज है जिनके चार से कम है वो इन वीडियो को दो बार जरूर देखे जो मैंने आपको रिविजन ग्लास दी है सबसे पहला कि उद्देशिका के संबन में अगर हम बातचीत करें तो उद्देशिका सविधान का भाग है केशवानन भारती मामले में इसको क्लियर कर दिया था और संशोधन इसको 42 सविधान संशोधन के माध्यम से संशोधन किया भी गया है तो पहले प्रश्ण का आंसर आन है राष्ट का वो प्रमुख निर्वाचित होता है चुनावा होता है खांदान क्या किसी particular family से नहीं आता लेकिन गंतांत्रिक प्रनाली के एक दूसरी व्याक्या भी है कि देश में बिना किसी भेदभाव के सभी को एक निश्यत आयू वर्ग के आधार पर मतदान का अधिकार मिलता है और मतदान में सब बराबर होते हैं जब आप मतदान करने जाते हैं तो आप जल्दी आए तो आगे लगोगे फिर आप गरीब हो अमीर हो आप अगर मोदी जी भी मतदान करने जाएंगे तो वो जिस नंबर पर है उसी नंबर पर खड़े ओकर मतदान करेंगे। ये नहीं कहा जा सकता है कि मोदी जी को प्रायरिटी मिलेगी और वह आगे पहले मतदान करने जाएंगे। नहीं। जो सिक्वेंस है उसी क्रम में मतदान होता है। तो सबसे बढ़िया व्य बोट देते ना उसमें बैटते हैं। भारत में प्रधान मंत्री का निर्वाचन नहीं होता है। भारत में लाल लालियो ध्यान से सुन लीजे। भारत में 12 लोग मनोनित होते हैं राज्य सभा में। अध्यक्ष उपाध्यक्ष का लोगों में से जो है उनमें से चयन होता है। सांसद और विधान सभा के सदस्य विधायकों का निर्वाचन होता है, और प्रधान मंत्री की नियूप्ती होती है, प्रधान मंत्री अपोईन्ट किये जाते हैं, बहुमत प्राप्त दल का नेता होता है, या गडबंदन जिसका बहुमत होता है, तो मंत्री तक को निम्नलेकित में से कोन संसक के सयुक्त अधिवेशन के अध्यक्षता करते हैं तो वैसे तो लोगसभा के अध्यक्ष नहीं तो उनकी अनुपस्तिती में उपाध्यक्ष लेकिन उप्रोक्त में से कोई ने क्योंकि इन तीनों की कभी अध्यक्षता नहीं होगी। बी उप्राष्ट पती भी प्रदान मंत्री भी मुख्य नयाय दिश भी महानय वादी भी लोगसवा का अध्यक्ष सब पद प्राप्त कर सकता। छटवे सवाल का अंसर सी था। सातवा सवाल किसी भी देश में यदि द्वी सदनिय व्यवस्ता हो तो संगात्मक व्यवस्ता के लक्षन है। उन छोटी-छोटी जगवों को जोड़कर हमने राष्ट बनाया वहां का प्रतिनी दित्व होना चाहिए। इसलिए संगात्मक सोरुप को दर्शाता है सातवे का अंसराना चाहिए था। और रिट जारी करने के हाई कोट की शक्ती सुप्रीम कोट से अधिक होती है। कोट मूल अधिकारों के साथ-साथ अन्य सवेधानिक कानूनी अधिकारों पर रिट जारी कर सकता है, सुप्रीम कोट के वल सवेधानिक मूल अधिकारों पर ही रिट जारी कर सकता है, इसलिए आंसराना चाहिए था option A, तो यदि आप लोगों के 8 में से 7 है तो best, मतलब आप से अगर 5 है तो average से better है, 4 है तो average है, 4 से कम वाले average से below है, ऐसे वीडियो को 2 से 3 बार देखते चलिएगा, शेर लाइक बार बार बता रहा हूँ, क्योंकि आप लोग शेर लाइक अच्छी तरह से नहीं कर रहे हैं, पाप के भागी बने गया, क्योंकि कोई वेक्तितनी इमानद से आपको सब चीजे मुप्त में उपलब्द कराएं, तो आप गुरु दक्षिना के रूप में मुझे शेर लाइक तो दे सकते हैं न, बाकी वीडियो को लाइक शेर करते चलिएगा, और कमेंट जरूर करना, क्योंकि यूट्यूब जब कमेंट ज्यादा होते तो अपने आ होगा, वह सुप्रिम कोट के न्याइक पुन्द्रावलोकन में आएगा, और आप इस शक्ती को ना कम कर सकते हैं, ना संशोधित कर सकते हैं, संसद ने अनुच्छे 368 में संशोधन करके प्रावधान जोडा कि संसद द्वारा किये गए, किसी भी सविदान संशोधन को किसी संसद द्वारा इस प्रकार का कोई संशोधन नहीं कर सकते हैं, संशोधन की मूल भावना का उलंगन होता हो, संविदान संशोधन द्वारा नुच्छे 368 में जोडे गए प्रावधान सुप्रिम कोट की न्याइक समिक्षा की शक्ती का उलंगन करते हैं, अब आपके दिमा प्रानून को न्याइले में चुनोती नहीं दी जा सकती, अता इससे न्याइक समिक्षा के सिद्धान का उलंगन होता हैं, और इसलिए ये चौथे नंबर की बाद जो आपने संशोधित करके लिखी हैं, उसे हम शुन्य करार देते हैं, ऐसा कोई संशोधन आप नहीं कर सकत न्याइक पुन्द्र आउ-लोकन हमारा हक हैं, सविधान ने हमें दिया है, मतलब मीरा ने सुप्रेम कोट का हक है, और सुप्रेम कोट इसमें किसी भी प्रकार की शक्ती में कमी नहीं चाती, मतलब सुप्रीम कोट ने खुले तोरबर का कि सविधान जो भी संशोधित होगा उसकी न्याईक पुन्रावलोकन न्याईक समिक्षा हमारा अधिकार है। पुन्रावलोकन न्याईक समिक्षा के सिर्दान को सिमित करता है जो कि सविधान के मूल धाचे कांग है। पुन्रावलोकन न्याईक पुन्रावलोकन न्याईक समिक्षा के सिर्दान को सिर्दान को मूल धाचे कांग हमारा अधिकार है। देखो यहां पर सुप्रीम कोट ने बहुत कठोड शब्दों में कहा कि ठीक है अमारे देश का संगवाद एक नए प्रकार का संगवाद है जिसमें केंद्र की तरफ शक्तिया जुकी हुई है लेकिन राज्यसरकारें केंद्र के अंतरगत आने वाला कोई निम्न अधिकारी न सकता है या फिर सस्वेंड कर सकता है ये अधिकार आपको संगवाद में नहीं मिलते वो एक स्वतंत्र जनता के दुरा चुनीवी सरकार है और यदि अतार की कारणों के आधार पर आप उन्हें बर्खास्त करते हैं तो फिर हम उस निर्नय को पलट सकते बहुत बड़ा निर इसे भली बाती समझ लेना चाहिए कि संगवाद की प्रकरती किसी देश के एतियासिक विकास और आवश्चकता के आधार पर निर्भर करती है प्रत्येक देश में एक ही पद्दती के संगवाद की कलपना करना संबव है संगवाद समय और ध्यान स्थान के अनुसार बदलत रहता है किसी देश में इसका क्या सोरूप अपनाये जाएगा वो देश की एतियासिक भोगोली का आर्तिक और राजनितिक परिस्थितियों पर निर्भर करता है संगवाद की जो पद्दती अमेरिकी सविदान में लागोती आवश्चक नहीं कि वो भारत के लिए अच्छी हो भारत ने संगवाद का जो सोरुप ग्रहन किया है वो भारत के रहनुकूल है इस तथ्य के होते वोए भी कि सविधान में ऐसे प्रावधान है जिनके तत केंद्र को राज्य की तुलना में अधिक शक्तिया प्रदान की गई है इसके बावजुद भारती सविधान एक घात्मक सविधान और यह भारत के मूल ढाचे का आंग है इसका तात्पर है कि राज्य अपने शेत्र के भीतर संप्रभू है राज्यों का स्वतंत्र स्तित्व है वे केंद्र के एजेंट नहीं है बहुत कठोर शब्द उपयोग किये गए है फिर है 2006 का मामला प्रकास सिंग वाद में सुप्रीम कोट के दिशान नर्देशे बहुत ही बड़ा मामला है बही इस मामले में सुप्रीम कोट ने बहुत ही कठोर शब्दों में पुलिस सुधार के लिए सलहाय दी थी पर ये सलहा दी थी बाद्यकारी नहीं था इसले इतना सीरियस नहीं लिया गया लेकिन बहुत ही इस पश्ट रुप से सुप्रीम कोट ने कहा था कि अब पुलिस सुधार का समय आ चुका है मामला उत्तरप्रोदेश के पुर्व डीजीपी प्रकाश सींग द्वारा सुप्रीम कोट में पुलिस तंत्र में विद्यमान कमी और राजनिती घस्तक्षेप को लेकर कर एक जन्न हितियाची का दнаяर की गई सुप्रिम कोट ने क्या का, सुप्रिम कोट ने पुलिस तंत्र की कम्यों को दूर करने के लिए निर्देश जारी किये, किसी भी प्रकार के राजनितिक अस्तक्षेप से बचने के लिए पुलिस महानिरिक्षगेतु नियूंतम कारेकाल, ताकि राजनेताओ द्वारा उन्हें मध्य उदी में स्थान्तरित ना किया जाए ये बहुत बड़ा कदम था पर हुआ नहीं ये सलहकारी थे न पुलिस स्थापना बोड़ दरा पुलिस अधिकारियों की पोस्टिंग के जाने के विनिर्देश इस बोड़ का उद्देश राजनितिक नेताओ को पोस्टिंग और स कारियों को अलग करने तो राज्य सुरक्षायों की स्थापना जिसमें नाकरीक समाच के सदस्योंगे साथ एक राष्टिय सुरक्षायों की भी सिपारिश की गई तो बहुत जरुरी सारे सुधार लेकिन ये सलहकारी थे चुकि सुप्रिम कोड दॉरा इन टिप पने अतों दिशान निर्देशों की प्रकृती बाद्यकारी नहीं थी बलकी सुधारों के परिप्रेक्ष में परामसकारी थी अतर सरकार दॉरा इनके पालन के प्रति कोई प्रति बदता व्यक्त नहीं की गए पिर अरुना शानबाग बना भारत संग, इस मामले में अरुना शानबाग पिछले लगबग तीन दशक से कोमा में थी, सुप्रिम कोट वरा गठित डॉक्टरों के एक टीम ने स्पश कर दिया कि वो कभी भी सामानी जीवन नहीं जी सकती और एक प्रकार से जीवित शव के र अइस प्रकार के प्रिशों के लिए निकडब भविष्यमे कोई चिक टीम विक्सित कर ली जाये, अतर सुप्रिम कोट ने एक प्रकार से इस्प्रिम कोट शव को अनूमती प्रदान नहीं की नोतेज जोहर बनाम भारत संग 2018 का ये मामला भी काफी जदा फेमस रहा और इसने IPC की धारा 377 जो की पहले अपराधिक मामलों में मानी जाते थी समलेंगिक प्राकरतिक रूप से अगर अनुमती के साथ भी लेंगिक संबन इस्तापित करते हैं तो भी वो अपराध माना जात लेकिन इस अपिल के बाद PIL के बाद इसको समाप्त किया गया धारा 377 आईपीसी की धारा 377 का समलेंगिक संबन्दों से अर्थात मूल धारा 377 प्राकरतिकियों परिभाशित और दंडित करने का प्रावधान करती है इस धारा के अनुसार समलेंगिक ताको एक दंड़नी अपराज माना गया, जिसके तथ 10 वर्ष तक की कारावास का प्राहुधान था, सुप्रिम कोट ने क्या का, सुप्रिम कोट ने IPC की धारात 377 के तथ समलेंगिक ताकवापराद के दाएरे से बाहर कर दिया, सुप्रिम कोट ने अपने निढ़ने में इस पश्ट किया, कि दो संबलेंगी क्वैसकों के बीच परस पर सहमती योन संबंद बनाए जाते हैं तो ये धारा 377 के तथ अपराथ की श्रेणी में नहीं आएंगे और दंडनिय नहीं होगा अब सुप्रीम कोट ने ये किलियर कर दिया है कि 377 जो IPC की धारा है अब आप उसे एक तरीके से उपयोग नहीं कर सकते यदि दोनों ही जो नाबालिक लोग है बालिक लोग अपनी सहमती से अपनी मर्जी से समान जेंडर के भी क्यों ना हो तो अब आप उसको अपराद नहीं कह सकते फिर दो ऐसे मामले हैं जो स्वता संग्यान लिए गए एक तो 99 वा सविदान संचुदन 2014 राष्टियन या एक नियूक्ति आयोग को सुप्रीम कोट ने कहा कि नहीं हम इसको स्वता संग्यान लेते और मूल धाचे के खिलाप मानते हुए इसको हम समाप्त कर देते है उनका मानना था कि अनावश्य घस्तक्षेप कारेपाली गाका फिर राष्टरो कानून पर वी 2022 में बेन लगा स्वता संग्यान लेते वे सुप्रीम कोट ने राष्टरो कानून पर रूक लगा दी ये IPC की धारा 124 में आता है कोई केस अब दर्ज नहीं होना चाहिए उपन प्रशाशकों ने ब्रिटिश नितियों के आलोचना करने वाले लोगों को रोकने के लिए राष्टरो कानून का इस्तमाल किया लोकमाने तिलक महात्मा गांदी जवाल आर नेरू भगत सिंग आदी स्वतंत्रता अंदुलन के दिगजों को ब्रिटिश शाशन के दत उन्हे राष्टरो ही भाष्णों लेखन और गती विदियों के लिए दोशी ठहराया गया इस प्रकार राष्टरो कानून का इतना व्यापक उपयोग उपनिवेशिक यूग की याद दिलाता है कहने का मतलब है कि सरकार ने कहा कि अब आप राष्टरो का कोई कानून लागू नहीं कर सकते पूरे देश में तो ये थे सुप्रिम कोट के महतुपुर निर्नय अब आते हैं सविधान के कुछ प्रमुक प्रावधान और महतुपुर आर्टिकल पर पले प्रमुक प्रावधान में कुछ ऐसे जो हमने अभी तक नहीं देखे जैसे ट्रिब्यूनल प्राधिकरन मतलब एक विशेश विशय पर बनाये गए न्यायालाई समझ लीजे और ये हमारे सविधान में वड़नीत है पूरी तरह से प्राधिकरने कर्ध न्यायक संस्ताई जिसे प्रशाष्णिक या कर संबंदी विवादों को हल करने के लिए स्थापित क्या जाता है दूसरे शब्दों में प्राधिकरन अधिकतर ऐसी संस्ताई होती जिसे विशेश प्रक्रती के मामलों के निप्ठारा करने के लिए न्यायक अधिकार प्रदान किये जाते हैं अमारे देश में 42 सविधान संचुदन के तथ भाग 14A में आर्टीकल 323A में प्रशाष्णिक प्राधिकरन और 30B में अदर्द मेटर पर जैसे टैक्स पर भूमी सुधार पर प्राधिकरन बनाने का अधिकार सविधान ने सरकार को दिया है इन अधिकरनों के निड़ने के अपिल उच्च नियाले उच्च नियाले में की जा सकती है आर्टीकल 323A के वल लोक सेवाओं में जैसे आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं तो आपको इस प्राधिकरन की साहिता से मदद मिलती हैं जबकि 323B कुछ अन्य विशय के संबन में प्राधिकरन है 323A के अंतरगत के वल संसदी प्राधिकरन बना सकते हैं लेकिन 323B के अंतरगत राज्योड संसद दोनों बना सकते हैं जैसे आपको यदि IS बन गए और आपको कोई सिनियर परेशान करें आई-स बनने के बावजुद भी तो आप यहां मामला धर्च कर सकते हैं वर्तमान में केट की कुल अठरा खंडपीट है इसकी में खंडपीट नई दिल्ली में हैं अकिल भारतिय सेवाए, All India Services, केंद्रिय लोक सेवाए, केंद्र के अधिन सेवाए और सिन्य सेवाओ के सिविल करमचारी आते हैं आपको यदि कोई भी अपने प्रशाशन, अपने डिपार्टमेंट से शिकायत हो तो आप यहां कर सकते हैं केट का अध्यक्ष उपाध्यक्ष और अन्य सदस्योंगे, सदस्यों की संख्या का निर्धारन करने की शक्ती राष्ट्रपती को हैं सदस्यों को न्याईक और प्रशाष्णिक दोनों शेत्रों से चुना जाता है ताकि दोनों शेत्रों की विशेशक्यताओं का लाब मिले केट के अद्ध्यक्ष और सदस्यों का पद हाई कोट के न्यायदिश के इकुल माना जाता है केट के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुकती राष्टपती द्वारा सुप्रीम कोट की मुखे नियादिश के अध्यक्षता में बनी चैन समीती की सिपारिश के आधार पर राश्टपती समीती की सिपारिश को मानने के लिए बात दे हैं। हाई कोट में और फिर सुप्रीम कोट में जा सकते हैं। राश्टपती द्वरा भाशाय आयोक का गठन जो हिंदी और अंगरेजी के सरकारी प्रयोक के संबन में सिपारिश देगा। लेकिन अभी तक केवल एक ही भाशाय आयोक बनाएं। 255 में बी जी खरे के अध्यक्षतान। केंद्र हिंदी भाशा के विकास के लिए प्रयास करेगा राज्यकी राज्भाशा के संबन में राज्यविधान मंडल को कानून बनाने का अधिकार हैं। लेकिन आटवियन उसुची से बाहर की किसी भाशा को किसी भी राज्यद्वारा राज्भाशा के रूप में अपनायाँ जा सकता है। मात्र भाशा में प्रदान के जाने के विवस्ता मदर टंग जो भी 22 भाशाओं में रहती है। और इस प्रकार के मामले पर सुप्रीम कोड को सुनवाई का कोई अधिकार नहीं होगा। आर्टिकल 263 अंतर राज्य परिशत केंद्रो राज्य के मद्य समन्व इस्तापित करने या दो या दो से अधिक राज्यों के बीच समन्व इस्तापित करने सारुजनिक हित के उद्देश राज्य परिशत के गठन का प्राओधान, राश्यों के मद्य हुने वाले विवादों की जाच करना, इस संबन में सला देना, विशेय निती के बीच में कॉडिनेशन, मतलब राज्यों के बीच का कॉडिनेशन बेटर करने के लिए 1990 में ऐसांतर राज्य परिशत बना था, लोग जनरली भाग नहीं लेते। पर अभी महिलाओ के लिए और OBC के लिए रिजर्वेशन का प्रावधान नहीं है, विधाई का में, लोग सबा और विधान सबा जैसी विधाई का। अब जरुवत नहीं राष्ट बती का कहना। सविधान का आर्टीकल तिनसो बतीस राज्य की विधान सबाओ में SCST वर्ग के लिए जब के आर्टीकल 233 आंगल भारतिय समुदाय के लिए आरक्षन का प्रावधान करता है राज्यों में। हाला कि लोकसबाओ राज्यक विधान सबाओ में SCST वर्ग के सीटे आरक्षित की गई लेकिन उनका चुनाव निर्वाचन शेत्र के सभी मतदाव दारा किया जाता है। भली candidate SCST का ओ लेकिन मतदान तो सभी लोग करेंगे। फिर पाच्वी अनुसुची आप जानते होंगे अनुसुची शेत्र संबंदी प्रावधान असम मेगालाय मीजुरम त्रिपुरा को छोड़ कर क्योंकि इनके अलग से छटवी अनुसुची में है जिसमें लद्दाग भी लंबे समय से मांग कर रहा है ने की। जन जातिये शेत्रों के प्राशाशन के बारे में विशेश प्रावधान भाग 10 आर्टिकल 244A सोशासी जिला इसी के अंतरगत बनाया गया है राज्यपाल्द और इन राज्यों की किसी शेत्र को जन जातिये शेत्र गोशित किया जा सकता है सोशासी जिले का प्राशाशन सोशासी जिला परिशद करेगा जैसे मतलब पूरे जिले के लिए निर्नाय ये परिशद लेती है मुख्यमंत्री के निर्नाय के बावजूद भी उनके निर्नाय तभी लगेंगे जब तक सोशासी जिला परिशद हा ना कह दे ये इस परिशद में 30 सदसे होते 26 चुने जाते 4 राज्यपाल मनुनित करता है फिर सोशासी राज्य जिले से थोड़ा सा बड़ा शेत्र होता है सविधान संचुन अदिनयम 1969 आर्टिकल 244 एक तहत के वल असम के लिए है संसद्वारा साधारन बहुमत से गठन सोशासी जिले को कानून विवस्ता को लागू करने की शक्ती नहीं होती है लेकिन सोशासी राज्य जो की उससे बड़ा होता है उसे कानून विवस्ता की भी शक्तिया मिल जाती है फिर है रिजनल काउंसिल शेत्रिय परिशदे वैधानिक निकाह है सवेधानिक नहीं राज्यों के बीच केंद्र और राज्यों के बीच मिलकर काम करने की संस्क्रती विक्सित करने के उद्देश से राज्य पुनर गठन कानून 1956 के अंतरगत शेत्रिय परिशदों का गठन किया गया 1971 में पुरुवत्तर शेत्र के लिए एक अत्रीक्त पुरुवत्तर परिशत का गठन पुरुवत्तर परिशत दिनियम 1971 के द्वारा किया गया, मतलब एक तरीके से शेत्री परिशते, zonal council सवेधानिक नहीं है, इसमें हर्याना, हिमाचल प्रदेश, मतलब कई सारी हैं, उत्तरी Northern Zonal Council है अलग-लग जोन के डेवलपमेंड के लिए अलग-लग राज्जों ने मिलजूल कर बनाई है हर एक शेत्रिय परिशत का अध्यक्ष केंद्रिय ग्रह मंत्री होता है और प्रतेक शेत्रिय परिशत में शामिल के गए राज्जों के मुख्य मंत्री रोटेशन से एक समय में एक वर्ष के अध्यक्ष के रूप में काम करते है अब एक थोड़ा सा शॉर्ट रिविजन देख लेते हैं वैसे बहुत सारे आर्टीकल हमने पढ़े हैं लेकिन एक नजर सारे आर्टीकल को आप देखते चलिएगा मैं इसको पढ़ नहीं रहूँ बस आपको एक नजर आईडिया लग जाए कि आर्टीकल लगभग 50 तक कि कंटिन्यू लिए हमने इसको मैं पीडियप में भी दे दूगा ताकि आप लोग एक बार इसको जरूर देख लिजेगा झाल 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 बहुत सारी आर्टिकल हमने वीच बीच में क्लास के दोरा नहीं वर्दन किये इसमें से यह सब इंपॉर्टेन आर्टिकल डाले हैं बीच बीच में कुछ आर्टिकल हटा दी भी गए है झाल यह पीडियप में भी हम आपको अवेलेबल कराएंगे पूरा कम्पलीट बद स्क्रीन शॉट यह दिए आप लेना चाहें शॉट ले लिजी अगर बद स्क्रीच सॉट टी इवर्ण ती विवर्ण दो सबॉट बद अबदो बार 202 सही है वो 202 112 है उड़ी करना शमा चाहूंगा तही है यह केंद्र और राध्यों का है अलगा कि अगर कि अगर अगर अब आपको जो हमने सवाल पूछे हैं इसमें प्रश्ण में बीच बीच में उन सभी सवालों के जवाब आपको हम दे रहे हैं और उसको ध्यान से सुनते चलेगा और चेक करते चलेगा कि आपके कितने उत्तर सही आये और यदि आपके 10 में से आधे आ रहे हैं तो आपको क्लास फिर से देखने की जुरूबत है यदि आधे से ज्यादा आ रहे हैं तो जहाज आपको कमजोरी लग रहे ही वहाँ देखते चलेगा और शेर लाइक करते चलिएगा कमेंट जरूर करिएगा कि क्लास के अंत के बाद आपने किस तरीके से चीजों को कवर किया है और अब आपको कितना confidence आप आ रहा हैं कोई suggestion आपको लगते हो तो जरूर बताते चले क्योंकि आपके suggestion से ही चीज़े ज्यादा बेटर समझ में हमें आती है बस दो मिनिट की बादचीत अनेकेडमी क्या है तो एक online educational platform है जहां आप जब अपनी तयारी का subscription लेते हैं subscription जैसे Netflix का होता है कि आपने एक महिने के लिए ले लिया तो आपको एक महिने के लिए Netflix की सारी movies देखने को मिलती है तो वैसे ही अगर आपने किसी particular course का subscription लिया तो जितने time के लिए आप subscription लेंगे उतने time के लिए उस course के सारे teacher की class मिलेगी बले आप refer code मेरा यूज करे सारे educator की class मिलेगी क्यों unacademy चुनना चाहिए क्यों बाकी platform से better है आपको अपनी मर्जी का teacher मिलता है unlimited access मिलते है और आप पर teacher थोपे नहीं जाएंगे बलके आपको चुनने का मौका दिया जाएगा एक ही subscription में prelims, mains, interview यहां तक की test series से लेकर current affair सब कुछ एक ही subscription में सबसे ज्यादा result पिछले दो वर्डशो में सबसे अदबुत result जो आप screen पर देख सकते हैं 2020 में 170 से ज्यादा topper और 197 में 2021 में शमा चाहूंगा मैं 197 से ज्यादा topper जिसमें आप all India rank 3, all India rank 4, all India rank 5 देख सकते हैं इस समय सबसे बड़ी जो खबर है कि MKLive refer code आपको 10% discount हो देगा लेकिन offline library और offline test की facility iconic subscription में आपको दी जा रही है सभी plus के benefit के अलावा आपको इसमें mentorship भी मिलती है मतलब आपको एक guidance मिलता है और अगर आपका refer code आपके लायू है तो आपको हर महीने दो video call मेरी तरफ से रहेंगे जिसमें आपको discord पर बताया जाएगा कि इस Sunday मैं आपके doubt लूगा बाकी plus में fees थोड़ी सी कम होती है इसमें आपको सारी चीजे मिलती है लेकिन mentorship नहीं मिलती बाकी आपको सब classes C-set सब मिलेगा और यदि किसी विद्यारती को कुछ ही course करने है जैसे GS में मान लो उसे केवल economics करना है जोग्राफी करना है, polity करना है, C-set करना है, current affair करना है तो module wise इस store पर आप minimum price में minimum price में subscription राप्त कर सकते हैं इसमें live और recorded classes मिलती है आप लोगों को तो एक नया आपके पास option आ चुका है विश्टोर जिसमें आप module codes भी खरीच सकते MK live refer code आप जब भी an academy पर किसी भी प्रकार का subscription लेना चाहरे है तो use कर सकते हैं हमारा refer code और doubt clearing session, mock test इसमें कई सारे benefit MK live refer code के साथ जुड़े हैं तो जब भी आप an academy पर कुछ भी purchase करते हैं तो 10% discount के लिए और best offer के लिए MK live refer code यूज़ करते चलिए